Study IQ IS, अब तयारी हुई, अफोर्डबल भाषा बिलकुल असान नहीं है, अगर आप economics की तैयारी कर रहे हो, economics एक ऐसा subject है, जो technical nature का है, मैंने बच्चों से कई बच्चों से बात करी है, आज तक 50,000 से जादा बच्चे पढ़ा चुका हूँ, और उनसे पूछा कि सबसे मुश्किल subject कौन सा लगता है, पॉलिटी, हिस्ट्री, साइन्स, एकॉनमिक्स, तो जादा तर बच्चों को यही जवाब होता है कि सर, economics हमें बड़ा मुश्किल लगता है, हो सकता है, इसका reason है, कि उनका उसमें background नहीं है, कि 11-12 उननोंने science से करी या आर्ट से करी, और इस वज़े से उनका background नहीं है, यह popular उतनी नहीं है, लोग इतना नहीं पढ़ते हैं, लोग जातर रमेश सिंग को prefer करते हैं, और उसके इलावा एक और बड़ी दिक्कत होती है, कि इन दोनों किताबों को समझने के लिए आपकी NCRT, 11 और 12 कक्षा की अच्छे से cover होनी चाहिए, अगर आपने NCRT cover नहीं करी है, तो आप ये books भी नहीं समझ पाओगे, तो मैंने जो final किया, आप सब के लिए plan किया, in that scenario मैंने सोचा कि 11-12 की NCRT, रमेश सिंग, नितिन सिंगानिया, ये सारी किताबें एक single series के अंदर, जिसमें 60-70 lectures बनेंगे, 60-70 lecture होंगे, आज पहला lecture है, introduction to this whole series, इस lecture के अंदर मैं ब economics, एक decimal science क्यों कही जाती है, और ये session उन लोगों के लिए, जो की bilingual है, जो की द्विभाशी है, English भी जानते हैं, हिंदी भी जानते हैं, या सिर्फ इंग्लिश जानते हैं, सिर्फ हिंदी जानते हैं, इन सब के लिए beneficial होगी, तो अगर आप हिंदी भाशी भी है, आपको समस् I am proficient in English as well, so I am going to, so whatever I am teaching, tell you in a bilingual way, हिंदी इंग्लिश दोनों भाशनों में समझाओं, दूसरी बार, मैं हूँ कौन, मेरा नाम बसू कटा रहा है, स्क्रीन पे आप नाम देख पार है, आपकी तरह मैं भी UPSC Civil Service Aspirant रह चुका हूँ, रह चुका हूँ क्योंकि अपनी एक बह बात नहीं, आप सबको पढ़ाने का मौका मिला, वही बहुत बड़ा सभाग्य की बात है, it's a very big opportunity, next point, I have been teaching for the past 5 to 6 years, UPSC Aspirants in different coaching institutes, जिसमें online, offline में, अलग-अलग जगहों पे मैंने बच्चों को economics, quality, अलग-अलग subjects पढ़ा है, और economics मेरा background भी रहा है, मेरा optional भी रहा है, त आप मेरे class के notes लें, मैं आपको telegram पे अच्छा notes कहां दिये जाएंगे, notes मेरे class के telegram group पर, ये वसु-katara study IQ आई-क्यू आपको group दिख रहे है, ये telegram group है, इस पर आपको notes मिल जाएंगे, और Instagram पर अगर आप उनसे बात करना चाते हैं, तो follow कर सकते हैं, वसू.katara के नाम से, म आपको देखने मिलेगा, बच्चे पूछेंगे सवाल कि आप मेरा ही session क्यों देखें, रमेश सिंग और नितिन सिंगानी और इंसी artists को cover करने के लिए, उसका reason ही है कि बहुत आसान भाषा में, बहुत simple language में आपके साथ topic discuss किये जाएंगे, एक एक चीज बारी की से discuss की जाए मैं P2I batch में भी पढ़ा रहा होता हूँ, तो कई बार P2I batch में पढ़ाते time, आप सब के लिए YouTube की वीडियोस record कर पाना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, क्योंकि 3-4 गंटे उसमें daily के मेरे चले जाते हैं, फिर nonetheless आप सब के लिए प्रयास मेरे यही रहेगा, कि आपको सारी च PCS, UP, PCS, Bihar, PCS, any state PCS exam जो भी आप तयारी कर रहे हो, उन सब के लिए आपके लिए जरूरी रहेगा वीडियो, या आप defense exam की NDA, CDS की तयारी कर रहे हो, आफCAT की तयारी कर रहे हो, उसके लिए इंपोर्टन रहेगा, जहां पर भी economics पूछी जाती है, उसके लिए clarity आपको important अगर कुछ होता है, तो वो होता है guidance, mentorship, जो खुद अपने तन पह सह चुका है, वो आपको बहतर तरीके से guide कर सकेगा, मतलब जो भी अगर exam दिया है, exam में अलग-अलग पढ़ाव से घुजरा है, prelims means an interview, वो आपको बहतर guide कर सकेगा, in that situation, आपको जो ये economics की वीडियो में क इतना included है, जिसमें proper day-to-day basis पर interaction और guidance important है, UPSC civil service exam के लिए, वो कैसे आपको मिलेगा, जब आप study IQ की website पर आते हैं, हमारे UPSC preparation batches चाहे 24 चाहे 2025 चाहे 2026 की आप तयारी कर रहे हो, वो आपको studyiq.com पर और website पर available मिलते हैं, अब यहाँ पर आके आप foundation batches पर click करते हो, जिसको P2Y batch कही जाते हैं, P2Y मतलब prelims, mains और interview तीनों की complete समग्र तयारी कराते हैं, अब आप YouTube पे तो वीडियो देख रहे हैं, but you will need notes, you will need books, you will need material, वो सब study IQ website पर available है, अलग-अलग batches जैसे फिलाल जब मैं वीडियो बना रहो, तब हमारा batch 22nd December से, सुबह 8 बजे शुरू हो रहे है जिसमें आपको मैं economics पढ़ाऊंगा, इसकी classes का आप फाइदा ले सकते हैं, अब बुद्दे की बात है, कि आप किसी भी batch पे जुड़ते हैं, जहापे मैं economics कवर करा रहो, आपको UPSC, civil service exam, PCS, any exam, कहीं पर भी जाओ, guidance के लिए, fees और guidance और discount के लिए, in fact, fees जादा दिखरी होत है, बसूर लाइगे, यह लग से type करना होता है और apply करना होता है, उसके बाद maximum discount मिल जाता है, this is applicable on optional subjects, 9 optional subjects are there, applicable on GS, all the subjects, all the courses, बस इसे apply करके discount ले लिजेगा, और मेरी personalized guidance आपको GS के economics and other subjects के लिए, मिल जाएगी, take benefit, इसका फाइदा जरूर लिजेगा, main residential program BC के तहत मिलेगा, CSAT current interface की classes, सब इसमें cover हो रहा है, take benefit, thank you, आगे चलते हैं, पहली बात हो, how are you all, कैसे हैं आप सब लोग, UPAC preparation करने का आपने जो फैसला लिया है, वो फैसला अच्छा है, क्यूंकि आप UPAC civil service exam के बाद कई सारी ऐसी opportunities प्राप्त कर सकते हैं, जो एक normal व्यक्ती, corporate life में, या और किसी जगे पर नहीं प्राप्त करवाएगा, मैं खुद एक assistant professor की नौकरी कर चुका हूँ, और खुद civil service exam clear करके, एक Indian foreign service officer, एक diplomat बने का सपना देख चुका हूँ, सपना पूरा नहीं हो पाया, चंद number से रह गया, चंद mark से रह गया, पर कोई बात नहीं, जीवन में आगे करूँगा कि आप आगे बढ़ते जाएगा, मैं जाधा आपको motivation नहीं देना चाहता, because external motivation का कोई फायदा नहीं होता, अंदर से खुद से motivation आना चाहिए, जजबा आना चाहिए, तो मैं बस यही कहूँगा, एक से दो attempt, अच्छी तरह लगाओ, कि उसमें exam निकले ही निकले, पूरी जिंदगी नहीं लगा देनी है, UPC के लिए, अच्छे से एक से दो attempt निकलो, और economics में आपको समस्या नहीं आईगी, at least मैं इसमें आपकी help करूँगा, यह सुनिश्चित करूँगा, so first things first, what is economics and what is economy, यह दो शब्द है, economy, economics, हमने आज तक कितनी बार सुने हैं, पर इ पहली बात तो, economy का मतलब, economy ग्रीक शब्द से आता है, आपको पता है, यूरोप की कई सारी भाशा है, Latin, Greek, अलग-अलग भाशा है, ग्रीज के अंदर जो बोली जाती है, वो ग्रीक भाशा है, उसमें oikonomia नाम का एक टर्म होता है, जहाँ पर oikos का मतलब होता है, household, हमारा गर, और नौमिया का मतलब होता है, management, अब आप लोग अभी फिलाल UPSC के तैयारी कर रहे हो, मम्मी पापा एक मन्तली बजट दे देते होंगे आपको, या pocket money दे देते होंगे आपको, कि बिटा ये 5000, 10,000, 20,000 रुपे, जो भी है, इतना रखो, अपने पूरे महीने का रहे हैं, उनके पास एक limited amount of money है, सीमित संख्या में पैसा उपलब है, और उस पैसे को इस्तमाल करके, वो पूरे घर को चला रहे है, manage कर रहे है, economy भी तो इसी प्रकार से है, देश में हमारी सरकार के पास limited amount of money है, सीमित संख्या में पैसा है, और उस पैसे का इस्तमाल करके, सरकार आप मैं हम जैसे 140 करोड लोगों की जरूरत पूरी करने के लिए manage कर रहे हैं so this is economy यह definition होती है economy की अब आपको economy की एक basic definition पता चली है अब थोड़ा आगे चलते है economics को economics को अब economy और economy दोनों का फरक बता दूँगा economics को dismal science कहा गया है poor science dismal science जैसे for example मैं n a और c l को मिलाऊंगा तो n a c l बन जाएगा sodium chloride sodium chloride को अगर मैंने मिलाया तो common salt नमक जो हमारे घर में इस्तमाल होता है वो बन जाएगा there is no other way around एक principle आपने follow किया science का तो नतीजा हमेशा वही मिलेगा आपको बट economics में ऐसा कुछ नहीं है economics एक बड़ा general subject है जिसमें आप अगर estimate करते हो कि अगर यह आपने किया एक step one उठाया कदम उठाया उससे एक result एक particular type का result आप अचीव कर लोगे ऐसा compulsory नहीं है जैसे for example अभी फिलाल RBI ने interest rate बढ़ाए हमारी अर्थवस्ता में interest rate किस पर जो loan आप और मेरी रैसे लोग लेते हैं अब interest rate बढ़ गए 8% होता था मानलो 10% हो तो आम जनता जो 8% पर लोन अफोर्ड कर सकती थी क्या वो 10% पर अफोर्ड कर पाएगी नहीं कर पाएगी कई ऐसे लोग होंगे जो कि लोन ले ही नहीं पाएगे तो interest rate बढ़ाने से क्या होगा लोग जो पहले धडलले से इन वेरी बिग वे लोन ले रहे थे बैंकों से अब वो लोन नहीं ले पाएगे और अब अगर वो लोन नहीं ले पाएगे तो वो खर्चा नहीं कर पाएगे घर गाड़ी बाइक मुबाइल फोन इन सब के उपर खर्चा कम हो जाएगा तो interest rate बढ़ाने से आप महंगाई कंट्रोल कर सकते हो यह economics का एक principle है बट यह हर जगे applicable नहीं होता बट हमेशा ऐसा नहीं होता कि interest rate बढ़ाने से महंगाई कंट्रोल में आईगी ही आईगी आईगी आपको देखने मिलता है कि situation कभी भी बदल सकती है बड़े बड़े economist बड़े अर्थ शात्री बड़े बड़े आर्थिक पंडित जो लोगों को suggestion देते हैं जरूरी नहीं है ऐसा हो क्योंकि economics कभी भी जरूरी नहीं है कि 100% true या perfect answer देगी 100% perfect result देगी इसी लिए इसको decimal science कहा गया है आप advance में कई चीजों के बारे में advance में भव विश्यवाणी नहीं कर सकते forecast नहीं कर सकते एक example देता हूँ कोविड 19 आया sanitizer के दाम आस्मान चूने लगे मास्क के दाम आस्मान चूने लगे oxygen के cylinder मिलने ही मुश्किल हो गए आस्मान चूने लगे यह दवाई आती है कोविड के time पर इस्तमाल हो रही थी amphotericin भी यह दवा इसलिए तो कहा जाता है कि economics एक decimal science है कि आप advance में नहीं बता पाऊगे कि आने वाले समय में आपके साथ क्या हो सकता है इसलिए इसको failed science भी कहा जाता है ऐसा विग्यान जिसमें नतीजा आपको जरूरी नहीं है जो आप चाहते हो वही मिले अमेरिका में 2008 में आर्थिक संकट आया यह समय था जब दुनिया तरक्की के रास्ते पर growth के रास्ते पर जारी थी और अचानक से अमेरिका के अंदर जैसे ही एक economic crisis आती है पूरे दुनि तक नहीं चुका पा रहे थे उनकी नौकरिया जा रही थी पर उसका impact पूरी दुनिया पर पड़ा चाहे सिंगापोर हो चाहे इंडिया हो चाहे थाइलेंड हो चाहे मलेशिया हो चाहे ब्रेटन हो कोई विदेश हो आपस में आज दुनिया इतनी interconnect हो चुकी है तो क्यूंकि आप पहले से define नहीं कर पाते क्यूंकि आप पहले से predict नहीं कर पाते कि आखिरकार किसी भी economy में क्या होगा इसलिए इसे एक decimal science कहा जाता है एक failed science कहा जाता है इंडिया में महंगाई बढ़ने लगती है क्या आपको लगता है सरकार चाहती है महंगाई बढ़े क्योंकि सोचो तो ना क्या result होता है जब भी inflation मुद्रा स्फिती महंगाई बढ़ती है सरकार के लिए पॉलिटिकल क्राइस पैदा हो जाती है जनता सरकारें बदल देती है अगर जनता को महंगाई जादा देखने मिले आम जनता common people if they are affected by increase in prices the government has to go ऐसा होता है आपने देखा है अनुबफ किया है तो इसी लिए महंगाई यह कैसा मुद्ध है हर देश हर सरकार उसे खतम करना चाहती है पर क्या कर पाते हैं नहीं इन फैक्ट अगर मैं example दू जिंबाव्वे नाम का एक देश है cricket खेलते हैं उनके साथ हम जिंबाव्वे में एक billion एक trillion डॉलर तक का नोट चापना पड़ा वेनेजुएला नाम का एक देश है वेनेजुएला के अंदर तेल इतना सस्ता और पानी इतना महंगा हो गया कि आम जंता अफोर्ड नहीं कर सकती तेल खाने पीने से सस्ता है तेल थोड़ी ना पी सकते तेल इन दे सेंस crude oil कच्चा तेल वो इतना सस् साइंस इसी लिए इसको एक डिस्मल साइंस कहा जाता है डिप्रेसिंग है प्रॉपर आंसर नहीं दे पाता एक तरीके की रिडल रिडल समझते हो एक तरीके का अन एक्सपेक्टेड अननोन पजल बना हुआ है बट हम एकॉनमिक्स की इंपोर्टेंस आज मानवता के लिए जो है सब्जेक की इंपोर्टेंस क्या उसे नजर अंदास कर दें नहीं बिलकुल नहीं इकॉनमिक्स एक इंपोर्टेंट सब्जेक्ट है जो की इंटरनाशनल लेवल पर अलग अलग देशों में स्टेबिलिटी लाने की कोशिश करता है इसको क्रिटिसाइज भले ही किया पर ऐसा नहीं है कि आप एकॉनमिक्स पढ़ोगे ही नहीं क्योंकि इसको आप प्रेडिक्ट नहीं कर पाते इसको अनप्रेडिक्टेबल मानते हो ऐसा नहीं है मानता हो 2008 में सब प्राइम क्राइसिस आई अमेरिका में अमेरिका में आज भी बैंक्स कोलाप्स हो रहे हैं ती regularly humanity के benefit के लिए हमारे benefit के लिए पढ़ते रहना, समझते रहना जरूरी है अब आप अख़बार में कई सारे बड़े बड़े शब्दों समझते हो national income, GDP gross domestic product, per capita income, ये आपको समझाते हैं अलग-अलग aspects के बारे में, जैसे मैं अगर बोलू कि पाकिस्तान की GDP 10% से बढ़ गई, मतलब पाकिस्तान पहले से 10% जाधा पैसा कमा रहा है मैं जो भी economic term आपके सामने रखूंगा, वो किसी ना किसी reality से जुड़ी हुई चीज को signify करेगा, इसलिए economics को ना पढ़े, ये हमारे पास solution नहीं है, we have to study it, we have to understand it, right, दुनिया में कोई भी चीज हो, तब भी आपको पढ़ना होगा, अच्छा, दूसरी बात understanding economics and its nuances, बारी कियां जो होती है economics की, वो हमें पढ़ना, समझना जरूरी होता है, खास तोर पे उनके लिए जिनका कोई background नहीं है, आप लोगों का अर दिन, डेली बेसिस पर आते रहते हैं, अब अगली जो हमें definition समझनी है, वो है, economic activity and non-economic activity में difference, economic activity हम सुबह उठते हैं, दिन भर में कितनी चीज़ें करते हैं, जो की economic activity है, कितनी चीज़ें करते हैं, जो की non-economic activity है, सुबह सुबह उठकर, अभी आप ये विडियो देख रहे हो, इसके बाद हो सकता है, आप मंदिर, मस्जिद, गुर्दवारा, चर्च कहीं भी जाओ, तो उस समय जब आप auto करके जा रहे हो, या अपनी गाड़ी से पेट्रोल, डीजल जलाके जा तो ये एक ऐसी activity है, जिसमें आपका पैसा खर्च हो रहा है, इकॉनमिक activity है, बट मंदिर में जाके मथ्था टेकना, गुर्दवारे में जाके, चर्च में जाके, मस्जिद में जाके, ये एक non-economic activity है, इससे कोई पैसा थोड़ी ना कमा रहे हो, वो अलग बात है, आप बोलते हो भगवान जी, तो आप देख सकते हो, बता सकते हो, जैसे ये शेफ हैं, ये 30,000 रुपे महीना सैलरी प्राप्त करते हैं, एक रेस्टोरेंट में खाना बनाने के लिए, इन्हें इतना पैसा मिलता है, बट यही अगर कोई लेडी होती, मदर होती, या कोई भी परसन होती, हस्बेंड वाइ हैं, तो उसका उन्हें पैसा नहीं मिल रहा, वो एक non-economic activity है, अगर एक शक्स किसी स्कूल में, कॉलेज में, या स्टडी आईक्यू में पढ़ाए, और उसको सैलरी मिले उसके बदले में, तो वो एक economic activity है, वही शक्स अपने ही बच्चे को घर पे पढ़ाए, उसके बदले फीस थोड़ी ना दे रहा है, उसके बदले फीस थोड़ी ना मिल रही है, वो एक non-economic activity है, तो ये दोनों के बीच का फरक आपको समझना है, basic है, understanding के लिए समझना है, दूसरी चीज, economic activities हमारे जिंदगी से जुड़ी हुई वो activities हैं, जहाँ पर हम production करते हैं, उत्पादन कर कर रहे हैं, उनको फीस मिलती है, उसके बदले, एक वकील भी economic activity कर रहे है, उनको फीस मिलती है उसके बदले, वो कोई आपको goods नहीं sell कर रहे है, वो service provide कर रहे है, teacher भी economic activity कर रहे है, ऐसे ही chemist की दुकान पर जाकर आख दवाईयां खरीते हैं, वो भी economic activity है, आप restaurant में जाकर खाना खाते हो, वो भी economic activity है, तो economic activity, goods, services, वस्तुएं और सेवाएं, इन दोनों से derive कर सकते हो, ऐसे ही कुछ non-economic activity होती है, जिन में आप goods and service तो दे रहे हो, पर बदले में कोई monetary gain, आर्थिक लाब, पैसे का फाइदा नहीं ले रहे हो, वो आप कर रहे हो, क्योंकि आप में क बया है, जिसका मतलब है, आप चाहते हैं किसी की help करना, आपके अंदर affection है, you have that feeling of love for others, आप अपने छोटे भाई भेनों की मदद करते हो, इसलिए नहीं कि वो आपको बदले में पैसा देंगे, आप उनसे प्यार करते हैं, सीधी सी बात है, इसी लिए non-economic activity में ये money value नहीं ये emotion value देखी जाती है, आर ये बात समझ मैं, तो इसी लिए दोनों के बीच का difference समझना जरूरी है, एक और problem है, non-economic activities को हम quantify नहीं कर सकते है, इसलिए हमें इन दोनों के बीच का difference समझना होता है, तो economics study the economic activities of human beings, आप और मेरे जैसे लोगों की आर्थिक गतिविदियों को हम economics में quantify कर सकते हैं, और non-economic activities उनको quantify ही नहीं कर सकते हैं, यह आपके एक working definition थी, दूसरी बात, एक और चीज़ सुनिया, humanities, मतलब हम सब जो इस subject पढ़ते है, economics है, humanity का subject है, ऐसी sociology होता है, ऐसी अलग-अलग subjects है, यहाँ पर आपको देखने मिलता है, कि अलग-अलग disciplines, अलग-अ economics रहे हो, पर इसमें आपको society के aspect भी समझने का मौका मिलता है, समाज हमारा किस प्रकार चल रहा है, कुछ लोग अमीर हैं, तो क्यों अमीर हैं, कुछ लोग गरीब हैं, कई सारे आपको aspects देखने मिलते हैं, society के, society से जुड़े हुए, आपको geography भी साथ-साथ देखने मिलती ह है, ऐसा क्यों है, कि western countries rich हैं, अमीर है, ऐसा क्यों है, जिन देशों के अंदर oil है, petrol है, diesel है, वो अमीर है, बाकी देश गरीब है, resources नहीं है उनके पास, कहीं पर lithium मिल रहा है, कहीं पर petrol, diesel निकल रहा है, petroleum products या crude oil, कहीं कोई देश की economy है, जो diamond बेच के पैसा कमा रही है, कोई देश की economy है, जो service, service sector provide करती है, call center, IT companies, BPO's है, वहाँ पर इंडिया इसके लिए बड़ा popular है, तो geography भी जुड़ा हुआ है, economics के साथ, society भी जुड़ा हुआ हुआ है, economics के साथ, कहीं ना कहीं, history भी जुड़ा हुआ हुआ है, economics के साथ, 200 साल अंग्रेजों ने हम पर राज किया 200 साल हमें लूटा, जिस दौरान उन्होंने इंडिया का कितना पैसा रहे है, हमारा तो कोहिनूर डाइमंड तक उठा के ले गए, कितना पैसा लूट के ले गए, are they rich, because they were already rich, no, they looted other countries, क्या वो अमीर है, क्योंकि हमेशा से अमीर रहे हैं, नहीं, उन्होंने दूसरे देशो के resources का अपने लिए, इस्तमाल किया, खुद लूट के ले गए, drain of wealth theory पढ़ते हैं आप economics में, history में भी पढ़ते हैं, so what I am trying to explain to all of you, that all these subjects are interconnected to each other, और इसी लिए, आपको देखने मिलता है economics और जितने भी humanities के subject हैं, आपस में connected हैं, अब आगे चलने से पहले, economics को आप दो हिस्स और दूसरा है macro economics, अब micro, macro में फरक क्या है, आप दोनों पढ़तो economics ही रहे हो, पर दोनों में फरक यह है, जैसे यह जंगल है, आप इस पूरे जंगल की analysis करो, तो यह macro analysis है, macro मतलब total, macro मतलब बड़ा, macro मतलब cumulative, पूरे जंगल की analysis, इस पेड़ की, इस पेड़ की, हर पेड़ कर रहे हो, in one single go, कि पूरे जंगल को देख रहे हो, पूरे forest को देख रहे हो, तो यह macro economics जैसा है, क्योंकि आप यहाँ पर forest को macro level पर देख रहे हो, यह example के तौर पर बता रहो, पर सिर्फ एक पेड़ को, अगर आप observe करो, तो this is like micro economics, जहां पर macro economics जो है, पूरे देश के level पर, पूरे country के level पर अपनी analysis करता है, और micro analysis एक व्यक्ति आप के level पर, मेरे level पर, या एक company के family के level पर analysis करता है, micro सुनते ही समझा रहे है कि कुछ छोटा है, small, something small, और macro सुनते ही कुछ समझा रहे है कि कुछ बढ़ा है, micro economics इंडिविज्विज्व व्यक्ति आप और मैं हमारे level प अक्रुमिक कि पूरे कंट्री पूरे देश पूरी हमारी एकोनोमी के लेविल पर करता है माइक्रो अनालीस में अब क्या देखोगे हर कंपनी को इसकी अनालिसिस करनी पड़ती है बड़े बड़े experts को analysis करनी पड़ती है consumer का behavior देखना होता है ऐसा क्यों है कि कुछ लोग डेड़ डेड़ लाख रुपे तक का phone खरीद लेते हैं और ऐसा क्यों है कुछ लोग से 15,000, 20,000 रुपे के phone में happy रहते हैं that this is enough for me you have to look at the micro economics angle कि कुछ प्रोट चीजें होती है जिनकी होती है snob value snob का मतलब है कि दिखाने की show off की appeal की कि मेरे पास देखो apple का phone है I have a apple iphone I have a apple laptop आप क्या दिखा रहे हो आप दिखा रहे हो कि you are rich, you are posh you have such luxurious items with you आपके पास ऐसी विलास्ता वाली वस्तुएं है यह आप दिखावा कर रहे हो इसलिए आप खरीद रहे हो तो micro economics में यही तो दिखा जाता है consumer का behavior क्या है जो ग्राहक है, जो खरीदार है वो कोई चीज कब खरीदेगा, क्यों खरीदेगा यही आप analysis करते हैं और यही marginal analysis micro economics के scope में आता है on the other hand macro economics में क्या देखते हूँ मैंने क्या बोला, पूरे देश की analysis अच्छा, मुझे अगर सवाल आप से मैं पूछता हूँ, मुझे अगर पता गरना है इंडिया की economy बड़ी है, चाइना की economy बड़ी है, पाकिस्तान की economy बड़ी है, या US की economy बड़ी है, इन मैंसे कौन सी economy जादा बड़े लेविल पे ग्रो कर रही है तो आप क्या जवाब दो गए अफकोर्स, US की है फिलाल फिर चाइना, फिर इंडिया, फिर पाकिस्तान ऐसे आप एक answer दे पारे हो, क्यों दे पारे हो आपके पास GDP numbers है ग्रोस डोमेस्टिक प्रोड़क्ट, सकल गरिल उत्पात मतलब साल भर में एक देश जो पैसा कमाता है, वो आपके पास पूरा record है, और उसे साब से आप से बता पारे हो कि यह अर्थ वस्ता सबसे बड़ी है यह कहां से आई, यह आई macro economics में national income accounting करके national income पता करके तो यह जब आप धेश भर के level पर आप ऐसे जानकारी दे पारे हो तो वो macro economics है जब एक individual, जब एक व्यक्ति के level पर price कितना है, अलग-अलग चीजों का cost कितनी है अब डेड़ लाग का phone बेच रहे हो, लोग खरीदने तयार है मतलब वो maximum price है, जिस पर लोग पैसा देकर payment करने तयार है तो आप एक व्यक्ति के level पर पढ़ रहे हो, तो micro economics है, micro economics simple है, macro economics बहुत complex है, क्योंकि 140 करोड लोगों का देश है इतने बड़े group को आप study कर रहे हो it's not an easy task micro simple है, macro मुश्किल है, आपके exam के लिए, micro macro दोनों important है, पर micro economics हम अपने last के chapters के साथ करेंगे, अभी हम subjects priority wise कर रहे हैं, कि introduction to economy, फिर national income पढ़ेंगे फिर मैं तुम्हें inflation पढ़ाऊंगा फिर banking, monetary policy fiscal policy, ये सारे topics, taxation कैसे हैं, आप calculate करते हैं, tax क्या होता है, ये सब पढ़ेंगे हैं, हम ना priority subjects पहले पढ़ रहे हैं, priority areas पहले पढ़ रहे हैं, जिन पर question ज़्यादा निकलते हैं, आई बात समझ मैं, तो micro economics में आप एक level पे, individual level पे, शुरुआती stage पे, शुरुआती स्तर पे देख रहे हो, आप चीजों का price analysis कर रहे हो, मैंने बता हैं, आई फोन खरीद रहे हैं, तो क्यों खरीद रहे हैं, macro level पर आप पूरे देश की income की analysis कर रहे हो, micro level पर एक व्यक्ती है, macro level पर पूरे देश पूरी economy है, जो की बढ़ते जाएगी, अब आप इस example को real life में समझ पाए, कि मैंने बूला, एक जंगल, पूरे जंगल की analysis कर रहे हो, तो macro economics है, और सिर्फ एक paid की, single tree की analysis करो, जैसे एक single insan की कर रहे हो, तो वो micro analysis है, दोनों के बीच में आपको समझ आ गया, micro economics, macro economics क्या होता है, व्याष्टी अर्थशास्तर कहते हैं, micro को हिंदी में, और macro को हिंदी में, समझ टी अर्थशास्तर कहते हैं, definition भी आपके लिए लिख दी है, मैंने, यही exact definition आपको मैंने समझा दी है, micro economics में price देखा जाता है, चीजों का dumb, macro economics में पूरे country level की बात करते हैं, देश में बेरोजगारी कितनी है, देश की income कितनी है, यह देखते हैं, I think यह सब को clear हुआ है, आगे चलें, अब हम बात करेंगे, कि economic systems अलग-अलग type के दुनिया में कौन से होते हैं, economic systems को समझने से पहले, एक बार ही हम different समझ रहे हैं, economy का और economics का, देखो जब मैं बोल रहा हूँ, Indian economy, मतलब मैं पूरे भारत की अर्च वस्था के बारे में बता रहा हूँ, Indian economy is a real life terminology, जब मैं practical point आपको बता पा रहा हूँ, कि Indian economy इतनी बड़ी है, एक trillion, दो trillion, तीन trillion, चाट trillion, पांच trillion की economy है, economy practical application है, आप कोई भी economics का टर्म देखते हो, पर कैपिटाइन का, GDP, इसको बता तो रहे, ओपर practical फाइदा क्या है, इसको पढ़ने का, वो economy से सगनिफाई कर पाते हो, जैसे मैं कभी ऐसे बोलता हूँ, चाइना की economics, कभी मैं ऐसे बोलूँगा, पाकिस्तान की economics, नहीं, newspaper भी पढ़ोगे, तो आप देखोगे, Chinese economy, पाकिस्तान's economy, जब आप बात कर रहे हो, किसी economy की, तो एक defined territory, एक defined area है, कि हमारे पढ़ोस का देश, चाइना, हमें पता है, कितना area है, कितनी जमीन है, एक defined देश की बात कर रहे हो, ये है, Chinese economy के बार में, इंडियान economy, इंडिया का आपको, पता ही है, कितना area है, 140 करोड लोगों की territory है, उसकी बात कर रहे हो, तो Indian territory को define कर रहे हो, economy में, आप territory का concept, geographical location का, अरे भोगोलिक, शेत्रफल का, अरे जमीन का, अरे ये देश का concept, देख रहे हो, economy इसलिए पढ़ते हैं, क्योंकि अलग-अलग economic aspects को समझा सके हैं, पर वही, अगर मैं बोलू, economics, economics, एक theoretical subject है, जिसको 11, 12 में subject के तौर पे लेते हो, जिसको college में, graduation में, post graduation में, पढ़ते हो, मैंने भी MA economics करी है, तो वह subject जब पढ़े थे, तो theoretical reading थी, अलग-अलग subject पढ़ना, cost क्या होता है, price क्या होता है, employment क्या होता है, poverty क्या होता है, तो ये सब economics की category में आता है, economics में आप consumer behavior देख रहे हो, देश का मिजास क्या है, वो देख रहे हो, और उसे कई सारे, tools से study करते हो, जैसे एक tool होता है, marginal analysis, एक tool होता है, marginal analysis, कि आज तक हमारे देश में, 100 unit उत्पादन हो रहा था, 6 रुपे पर unit के दाम पर, एक factory है, जहाँ पर 6 रुपे का एक unit बनता है, 100 unit बनते हैं, अगर 101 unit बनाया, तो कितनी cost होगी, और उसे किस दाम पर बेच पाऊगे, यह आप economics के तहत, theoretical concepts के तहत, study करते हो, तो इसी लिए, economics की जब हम बात कर रहे हैं, हम एक theoretical subject की, जिसमें अलग-अलग tools, अलग-अलग methods, अलग-अलग उपकरनों का इस्तमाल करते हैं, maths भी है, maths में आप addition, subtraction, multiplication, division, यह क्या tools है maths के, इसी तरीके से economics में अलग-अलग tools आते हैं, तो जब भी आप किसी देश की बात करो, practical point की बात करो, तो आप economics की नहीं, economy की बात कर रहे हो, economy practical है, economics theoretical है, यह बात सबको clear हुई होगी, अब आते हैं, हमारे अगले topic पर, कि दुनिया के अंदर, मैंने बताया, अलग-अलग economic systems चलते हैं, best example, US के अंदर, capitalism follow किया रहता है, चाइना के अंदर, communism follow किया रहता है, socialism उसका एक हलका version है, communism उसका एक बड़ा version है, और इंडिया के अंदर, mixed economic system follow किया रहता है, आखिरकार इनका मतलब क्या है, देखो जब भी हम economics की बात करते है, शुरुवाती stages में, सबसे पहले अगर कोई व्यक्ती, जिनको शिरे मिलता है, क्रेडिट मिलता है, political economic concepts रखने का, तो वो है, चानक्य रिशी, आपके चानक्य रिशी के दौरा, अर्थ शास्त नाम की एक ग्रंथ लिखा गया, जो की political theory से जादा जुड़ा हुआ है, पर कोई देश, कोई राष्ट, कोई kingdom कैसे चलाया जाए, एक राजा उस kingdom को कैसे rule करे, ये चानक्य के अलग-अलग, बुक के अंदर chapters के तुरू पता चलता है, बट, father of modern economics, आज की अर्थ शास्तर अर्थ व्यवस्था का, जो पूरा subject है, उसके father किसको कहते हैं, वो कहा जाता है, Adam Smith को, चानक्य तो historically, अर्थ शास्त नाम की बुक लिख गए है, पर अगर कभी बायचान्स question बनता है, father of economics, किसको कहा जाता है, वो कहा जाता है Adam Smith को, 1776 के अंदर इन्होंने किताब लिखी, इन्होंने एक बुक लिखी, जहांपर ये जानना चाहते थे, कुछ देश अमीर हैं तो क्यूं है, कुछ देश गरीब हैं तो क्यूं है, अमीरी और गरीबी का अनालिसिस करना चाहते थे, और तब इन्होंने, an inquiry into the wealth of nations, नाम की बुक लिखी, इनकी बुक में an inquiry ये लिखा, into the wealth of the nations, आज से 200 साल पहले, इन्होंने जानने की कोशिश करी, की कोई अमीर देश है, तो क्यूं है, अपने सिध्धान्त को, जो हम कहते हैं, market economy का सिध्धान्त, market economy का मतलब है, कि सब कुछ market के हाल पह छोड़ दो, इन्हों सरकार को, economy में बिलकूल भी, हस्तक शेप नहीं करना चाहिए, ये कहते थे, कि सरकार का व्यापार करने का, कुछ देश बनता ही नहीं है, गवर्मेंट का काम है, सिर्फ देश को कंट्रोल करना, law and order का खयाल रखना, बिजनेस मैन, बिजनेस कर सकते हैं, उनको उनके हाल पह छोड़ दो, जिस टर्म को काया जहता है, lysis, lysis, lysis fire का मतलब होता है, let it be, अपने हाल पह छोड़ दो, कोई भी interference ना हो, गवर्मेंट किसी भी तरीके से, एकॉनमी में हस्तक्षेप ना करें, अगर formal economic system की कहीं से, शुरुवात हुई है, तो Adam Smith के, इस book के द्वारा, An An Anquiry into the Wealth, into the Nature and Causes of Wealth of the Nations, नाम की किताब से हुई है, इन्होंने का, अरे किसी businessman का, किसी व्यापारी का, self interest है, खुद का interest है, खुद का लालच है, पैसे कमाने की इच्छा है, जो उन्हें motivate करती है, उन्हें economic activities करने के लिए, मजबूर करती है, वो इच्छा ही, कि हमारे समाज में, अलग-अलग goods and services प्रेड्यूस करती है, technology का development क्यों होता है, क्योंकि लोगों की इच्छा है, कि कुछ और बहतर उन्हें मिले, कुछ और बहतर वो प्राप्त कर सके हैं, बड़े-बड़े businessmen चाहते हैं, पहले एक single camera वाला phone आता था, एक पीछे camera होता था, काम खतम, फिर एक front camera आया, फिर पीछे एक और camera लाल दिया, wide angle lens, फिर एक और camera डाल दिया, चार-चार-पांच-पांच camera वाले phone आजकल आ रहे हैं, ऐसा क्यों हुआ, आप सबकी जरुवतें समझते हुए, कि आपको selfie लेनी है, like this, you know, you want to click, I know, I know, you all take selfies, I know, you use the back camera, wide angle image के लिए, तो आपकी जरुवत थी, उस जरुवत को पूरा करते, businesses ने, companies ने, उन जरुवतों के लिए अलग-अलग technology बनाई, तो एक businessman, अपने लालच के लिए काम कर रहे है, कि वो ज़्यादा पैसा तुम से कैसे निकाल सके, और तुम लोग, अपना interest चाते हो, कि आप तुमें नए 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 चीज़े, नए नए बेटरमेंट मिले, नए नए फैसिलेटीज मिले, टेकनॉलजी मिले, आज तुमारी हर जरुवत के लिए, तुमारे पास टेकनॉलजी अविलेबल है, तो यह जो मोटिवेटिंग फैक्टर था न, यह कैपिटलिजम से पैदा होता है, जहां पर आप चाते हो, कोई नए चीज़ बनाके, कंजूमर्स तक ले जाना, बेचना और उनसे पैसा कमाना, बिजनेसमेन यह चाते हैं, और बिजनेसमेन सरकार का, गवर्मेंट का involvement, गवर्मेंट का interference बिल्कुल नहीं चाते हैं, अगर मुझे आपको पढ़ाना है, तो मैं ज़्यादा चीज़ें असानी से पढ़ा सकता हूँ, in comparison to someone who doesn't know economics, तो यह specialization, यह जानकारी होना, अलग-अलग चीज़ों के बारे में जरूरी है, अडम स्मिथ यही तो कहते थे, specialization से speed बढ़ती है, quality बहतर होती है, कई सारी चीज़ें आज चाइना में प्रड्यूस होती हैं, ऐसा क्यूंग, क्यूंकि Chinese economy में specialization है, production बहुत सस्ते rate पर, बहुत कम rate पर कर सकते हैं, इसी लिए Chinese economy की, यह speciality कही जाती है, जपैन के अंदर, अच्छी quality के technology मिलती है, सस्ती नहीं होगी, महेंगी होगी, पर quality बहुत अच्छी होगी, इसी लिए Adam Smith ने कहा, कि अलग-अलग country में, सरकार का involvement नहीं होना चाहिए, और businessman को, खुद अपने अंदर एक specialization पैदा करनी है, इन्होंने एक सिध्धान्त दिया, जिसे कहा जाता है, दूप में रख दो, अपने आप solar power से charge हो जाते हैं, है ना, मैंने ऐसा काम किया, नई technology बनाई, अब इससे कितने लोग जिनके घरों में बिजली नहीं आती, वो बस सूरज में रख दिया, उन्होंने phone और charge हो गया, तो मेरी technology से लोगों को फाइदा मिला, government यहां पर involved नहीं हो रही है, मैं भला, अपने भले के लिए काम कर रहा हूँ, पर मैं दूसरों का भला करता जा रहा हूँ, invisible hand का मतलब है, कि कोई चीज धक्का मार के आपको आगे कर रही है, कोई चीज आगे ले जा रही है, जनता को बेटर रास्ते पे ले जा रही है, अब सोचो क्या फाइदा होगा बिजनिसमेन जब अपने लालच के लिए काम करेंगे, बिजनिसमेन को चाहिए जाधा से जाधा profit, जाधा से जाधा पैसा, जाधा पैसा चाहिए, उसके लिए वो नईने टेकनोलजी लाने की कोशिश करेंगे, जिसका प्राइस कम से कम रखने की कोशिश करेंगे, और कॉलिटी जाधा से जाधा देने की कोशिश करेंगे, ताकि लोग उनी से उनका product खरीद है, जब सेल बढ़ने लगेगी, तो उन्हें अपनी factory, अपनी दुकाने expand करने का मौका मिलेगा, बिजनिस expand करेंगे, बिजनिस को और बड़ा बनाएंगे, और जब बिजनिस को और बड़ा बनाते जाएंगे, वैसे वैसे उन्हें और staff और labor और लोग hire करने पढ़ेंगे, नौकरी पर रखने पढ़ेंगे, तो इससे employment बढ़ेगा के नहीं बढ़ेगा, समाज की एक बड़ी problem, unemployment, बेरोसगारी वो दूर होगी के नहीं होगी, क्या businessmen लोगों को नौकरी देने के लिए business कर रहे हैं, नहीं, वो तो अपने profit के लिए काम कर रहे हैं, बट उनके द्वारा, उनके सहारे, लोगों को फाइदा मिल पा रहे हैं, उनके सहारे, लोगों को benefit मिल पा रहे हैं, उनके सहारे लोगों को ज़्यादा economic incentive मिल पा रहा है इसी वज़े से मैं कहा रहा हूँ invisible hand है यह दिख नहीं रहा अद्रिश यहाथ है काम अपने लिए कर रहे हैं पर उनके इस वज़े से economy आगे बढ़ते जा रही है this hand is not visible they are doing something for themselves but it is ultimately indirectly helping the economy और इसी लिए तो मैंने कहा invisible hand theory Adam Smith ने दी थी कि business man अपना काम कर रहे है पर देखो भला वो देश का करते जा रहे हैं अपको ज़्यादा पैसा कमा रहे हैं सरकार को tax भी तो ज़्यादा देंगे competition भी तो ज़्यादा रहेगा price कम रहेगा quality better रहेगी समाज की दरुवते पूरी होंगी समाज की problems दूर होंगी और वो खुद भी profit कमाएंगे इसी लिए तो मैंने कहा invisible hand होता है हमारी capitalist society में जिसको market economy भी कहते हैं दुनिया का पहला proper economic system theory है यह और license fire है license fire का मतलब अपने हाल पर छोड़ दो सरकार involved नहीं हो रही है business के अंदर मैंने क्या का सरकार का काम थोड़ी नहीं business में बुस्ने का तो private sector अपने आप strong होता जा रहे है ज्यादा taxes नहीं लगाए जा रहे प्राइविट सेक्टर पर बना हो बिजनिस ही नहीं करेंगे अगर आप प्राइविट सेक्टर पर tax भर्द होगे तो बिजनिस नहीं करेंगे एक और term उन्होंने यूज किया इसी invisible hand की concept को denote करने के लिए वो है अनिमल स्पिरिट यह मेरी अनिमल स्पिरिट मतलब अंतर आत्मा की आवाज आप कोई काम कर रहे हो आप एक जैसे बियर और बुल यह टर्म यूज किया जाता है शेयर मार्केट में भालू जब भी किसी पर हमला करता है तो उसे नीचे गिरा देता है पंजा म में उचाल देता है तो एकॉनमी में भी बुल का मतलब है कि कोई चीज ऊपर जाएगी यह आपकी आनिमल स्पिरिट ही तो है अब आप बहुत रिस्क लेने वाले आदमी हो तो आपको कहेंगे बुल हर्षद महता को कहा जाता था बिग बुल रिस्क लेते थे और चीजों प आप टिमेड हो आप रिस्क कम ले रहे हो तो इसे कहेंगे बियर तो यह आनिमल स्पिरिट ही तो है जानवरों से जोड़कर आप एकॉनमिक्स के कॉनसेप्ट देख रहे हो इससे पता चलता है हूव इन्वेस्ट इन प्रॉड़क्टिव एसेट्स और वाई विल दे इन्व वाट टू प्रड्यूस क्या बनाओगे क्या उत्पादन करोगे वो चीज जो जनता खरीदेगी जाधा से जाधा दाम पर बेचने की कोशिश करोगे जाधा से जाधा हाइस पॉसिबल प्राइस पर देने की कोशिश करोगे और जाधा से जाधा पैसा कमाने की कोशिश पर इसकी खामी भी यही है अगर आप इस सिस्टम की बात करते हो आडम स्मित के जो हमारा पूरा मार्केट एकॉनमी सिस्टम है आडम स्मित की प्रॉब्लम ही यही थी टू मच एंफेसिज ऑन प्रॉफिट 1929 के अंदर अमेरिका में आया ग्रेट एकॉनमिक डिप्रेशन अमेरिका थी क्यापिटलिस्ट एकॉनमी पूंजी वादी अर्थियस्ता और सोचती थी कि कभी भी ऐसे कोई समय आएगा ही नहीं कि जहां पर एकॉनमी डाउन टर्न में जा सकती है जहां पर आर्थिक हालात का वीक हो सकते हैं जहां पर एकॉनमी कमजोर हो सकती है और देखो 1929 में अमेरिका की एकॉनमी में बहुत बड़ा डिप्रेशन एक बहुत बड़ा अवसाद आया ग्रोथ हो नहीं रही थी बिजनिस चलना ही पा रहे थे तरक्की हो नहीं रही थी एसी सिचुएशन में अमेरिका ने कहा कि हम अपनी एकॉनमी को सुधारने के लिए क्या करें वाट शुड़ वी डू हाव शुड़ वी इंप्रूव दी कॉनमिक कंडिशन सवाल बहुत थे जवाब था नहीं तब ऐसे में एक शक्स और निकल के आए जिनका नाम था जॉन मेनार्ड कीन्स अभी उनके बारें बात करेंगे मतलब अमेरिका में 1929 में इतना बड़ा आर्थिक संकट आया कैपिटलिजम नहीं बचा पाया तो दुनिया के अलग-अलग देशों को समझ आने लगा कि अब थोड़ी हमें अपनी लाइन बदलनी होगी सोशलिजम कम्यूनिजम की आइडियोजी बड़ी मिक्स्ट एकॉनमी की आइडियोजी बड़ी तो यह नुकसान ही आई है कि कई बारी कैपिटलिजम का सिस्टम एकॉनमिक क्राइस को प्रिडिक करने में फेल हो जाता है 2008 का एक्जामपल ले लो अमेरिका में चाहे 1929 का एक्जामपल ले लो 1929 का अब आप पूछोगे अमेरिका में क्यूं हुआ ऐसा एकॉनमिक रिसेशन क्यूंट कॉनमिक कमजोर हुई उसका एक रीजन था 1914 से 1918 के बीच में वर्ल्ड वार बन चल रही थी और जब भी युद् प्रोडक्शन होता है उन कंट्रीज के अंदर हतियारों का कपड़ों का युक्रेन रशिया वार के बीच में युद्ध चल रहा है युद्ध कंट्रीज आ के हतियार बेच रही है ना युक्रेन को कि हमसे हतियार खरीद लो तो वार के टाइम पर युद्ध के टाइम पर एकॉनमिक प्रोडक्शन बहुत जादा होता है उत्पादन बहुत जादा होता है फैक्टरियों में दिन रात काम चलता है पर जैसे ही वार खतम डिमांड खतम अब किसको बेचोगे ग्रोथ कहां से करोगे इतना जो लोन उठाकर इतनी बड़ी फैक्टरी बनाए हो लोगों को नौकरी पर रखा है खर्चे कहां से मीट करोगे अमेरिका में भी यही हुआ 1929 में इसी लिए उनकी इकॉनमी बहुत बड़े संकट में चली गई तो इसी वज़े से कहरूँ क्यापिटलिजम के भी नुकसान है पहला सबसे बड़ा नुकसान इनकी इकॉालिटी असमानता बढ़ती है अमीर अमीर होता जाता है और गरीब गरीब होता जाता है इकॉनमी कभी भी उचाल, बस्ट मतलब गिराव, बूम आ रहा है एकॉनमी में, ग्रोथ हो रही है एकॉनमी की, कभी गिर गई एकॉनमी, तो यह उतार चड़ाब चलती रहती है, stability नहीं रहती, that is why it is considered to be a negative aspect of capitalism, right, दूसरी बात, यहाँ पर चीज़ें बेची जाती हैं लोगों की purchasing power के इसाब से, आप कोई गरीब आजमी है, मान लिजिए उन्हें cancer है, और cancer की दवाई है, एक लाक रुपे प्रती दिन की, और actually इतनी महेंगी दवाईयां होती हैं, और दस दिन दवाई लेनी हैं, एक लाक रुपे वो अफोर्ड ही नहीं कर सकते दिन का, दस लाक रुपे की दवाईयां कहां से खरीदेंगे, तो capitalism की वज़े से, आप human values भूल जाते हो, welfare नहीं हो पाता, कल्यान नहीं हो पाता, इंसानों का भला नहीं हो पाता, आप वो चीज़ें purchasing power के साब से बेचते हो, पावर के साब से बेचते हो, इसी लिए capitalism के अंदर खामी है, right, capitalism के अंदर सारे businessmen साथ मिलकर, कम से कम salary पे लोगों से काम करवा सकते हो, कम से कम wages दे के लोगों से काम करवा सकते हैं, वो यह नहीं देखते हैं कि लोग कितने में अपना घर चला सकते हैं, वो ये देखते हैं कि लोग minimum कितना पैसा लेंगे minimum से minimum पे करो इसलिए capitalist countries के अंदर minimum wages का concept आया कि कम से कम इतना पैसा तो मिलना चाहिए वरना capitalist economy हमारा खून भी चूस ले 20 घंटे काम करवा है और कम से कम पैसे पर और ऐसे देशों के अंदर businesses monopoly बना लेते हैं जैसे टेलिकॉम सेक्टर के अंदर कुछ कुछ कंपनिया हैं जो monopoly बना के बैठी है example अब जानते हैं अपना एक आधिकार एक ही seller है और वही जादा से जादा प्रॉफिट कमा रहे है जनता से जादा से जादा लाप कमा रहे है जनता जिस दाम में वह चीजां बेचना चाहते हैं उस दाम में खरीद भी लेगी public will buy at whatever price the seller is ready to sell in because there is only one seller and they expect the seller to give them the services और यही सबसे बड़ी problem है capitalism की कि capitalism के अंदर आप purchasing power के हिसाब से चल रहे हो कि कितने में खरीद हो गए कितनी शमता है अगर मैं एक शब्द इस्तमाल कर रहा हूं pardon my language बट लोगों को हैसियत के साब से ओकात के साब से बेचा जाता है just to make you understand यहां पर economic inequality बढ़ती है आर्थिक असमानता बढ़ती है और फिर economic crisis economic depression economic recession ऐसी problems आपको देखने मिलती है market economy के अंदर market economy के अंदर अच्छा एक और problem है दूसरी non-market economies होती है उनके बारे में देख लेते हैं non-market economies जहां पर जैसे चाइना है चाइना शुरुआत में non-market economy था खुद planning करता था center level पर planning होती थी पूरे देश भर के लिए और उस planning के बाद पूरे देश भर के लिए policies तयार होती थी economic policies तो अब कुछ economies ऐसी भी होती है North Korea North Korea है closed economy क्या चल रहा है देश में दुनिया जानती नहीं है हम भी एक टाइम पर closed economy थे हमने अपने दरवाजे बंद कर रखे थे कि किसी को business करना इंडिया के साथ कोई व्यापार करना चाहता है इंडिया के साथ हम बाहर से investment हमारे देश में नहीं आने देंगे invest करने नहीं देंगे तो बस मुद्दे की बात यही है कि कुछ देश non-market economy system भी follow करते हैं अब Adam Smith जी के बारे में जाना एक शक्स से और मुलाकात कराता हूँ आपकी यह है काल माक्स काल माक्स capitalism के लालच को देख रहे थे काल माक्स ने कहा कि capitalism इन लोगों का खून पी जाता है खून निचोड लेता है capitalist businessman वो सिर्फ अपने profit के लिए वो सिर्फ अपने lab के लिए काम कर रहे हैं जनता के पास मजबूरी में exploitation का सामना करना पड़ रहा है जनता को इसे state model कहते हैं जो इनका सिध्धान्त था जो इनका concept था यह और इनके एक साथी Frederick Engles उन्होंने मिलकर एक किताब लिखी The Communist Manifesto एक और बुक लिख चुके थे Das Capital दिसे कहेंगे वो Das Capital कहा जाता है तो इनका जो state model था उसमें सरकार को जाजा इन्होंने कहा कि सरकार ही ज़ादा power रखे समाले economy को यह आपका Karl Marx के द्वारा दिया गया काल माक्स के ideas के द्वारा यह non-market economy से जुड़ा हुआ है socialism communism से जुड़ा हुआ है NME non-market economy यह कहते थे सरकार की जिम्मेदारी है जनता की भलाई के लिए काम करना सरकार resources का इस तरीके से इस्तमाल करें कि जनता की भलाई के लिए यूज हो अब जैसे for example एक example देता हूँ दुनिया में दो टाइप के economic system है एक है communism और एक है socialism socialism एक हलका फॉर्म है communism एक बड़ा फॉर्म है socialism 1.0 वर्जन है communism 2.0 वर्जन है socialism मैं क्या होता है मान लीजे मेरे पास दो गाये हैं तो सरकार कहेगी कि देखो एक गाये से तुमारा काम चल सकता है एक अपने साथी को किसी पड़ोसी को दे दो ताकि एक एक बाट दी जाए और तुम सब की जरूरत पूरी हो सके to each according to its need ठीक है ना एक एक बाट दो कम्यूनिजम कहेगा अरे तुमारे पास दो गाये हैं दोनों सरकार को दे दो दोनों गवर्मेंट को दे दो तुमारे को दूद चाहिए ना हम तुमारी requirement पूरी कर देंगे सरकार सब कुछ समालेगी सारे रिसोर्स सरकार के हाथ में रहेंगे सोशलिजम में government companies government organization काम करती हैं और कम्यूनिजम के अंदर सोसाइटी सब को चोन करती है कोई individual ownership है ही नहीं कोई एक व्यक्ति किसी चीज़ का मालिक नहीं है सारा समाज माना जाता है common owner है अब समाज मान लो इंडिया में कम्यूनिजम आ जाए तो 140 करोड लोग तो राज कर नहीं सकते देश पर 140 करोड तो सरकार चला नहीं सकते तो आपस में किसी ना किसी authority को चूज करेंगे जैसे रशिया के अंदर communist authority है व्लादिमीर पुतिन उनके लीडर है चाइना के अंदर ऐसे जी जिंग पिंग है communist party के द्वारा चुने गए है तो communist party एक ही party होती है और कोई नहीं होगा socialism में कई सारी political parties भी हो सकती है अब इंडिया का example ले लो 1947 में 1947 में हम आजाद हुए जवाहरलाल नहरू जी इंडिया के पहले प्रधान मंत्री बने नहरू जी socialist nature के थे वो चाहते थे समाच का कल्यान हो गरीबी कम हो देश development के रास्ते पे जाए socialism का concept था उनका अब उस दौरान नहरू जी के द्वारा कई सारी ऐसी policies लेकर आई गई जहाँ पे सरकारी companies को पब्लिक सेक्टर अंटेकिंग्स को government organizations को तरक्की करने के लिए resources दिये गए इंदरा गांदी जी के time पर 1969 के अंदर 14 banks थे 14 banks थे तो private होते थे उन्हें government बनाया क्यूं ये समझ आ गया था कि private banks तरक्की करवानी पाएंगे देश की गरीबों को लोन देंगे नहीं वो तो अपने profit के लिए काम करेंगे तो कोई बात नह अटलीस government bank तो जनता की तरक्की के लिए लोन देगा ना तो socialism में यही तो है कि resources का इस्तमाल करना समाज की growth के लिए समाज के betterment के लिए society के betterment के लिए society में सुधार करने के लिए communism बिलकुल extreme form है communism में सब कुछ सरकार रख लेगी जनता का कुछ है नहीं सब कुछ government का जैसे example दिया मैंने एक काउ वाला तो काल माक्स का सिध्धान्थ communism का ही है पर वो कहते हैं पहले किसी देश में socialism आएगा फिर उसमें धीरे-धीरे communism अपनी जो जड़े है वो जमाने लग हुआ तो वो था USSR सोवियत रश्या 1917 में वहां के राजा जार को हटा कर कई सारे politicians व्लादिमिर लेनिन उनमें से एक थे बॉल्शेविक पार्टी उन्होंने क्रांती करी किसानों को सैनिकों को soldiers को and farmers को एक साथ जोड़ लिया labor soldier farmer एक साथ मिलकर वहां के राजा को हटा दिये और खुद की सरकार बनाई और एक Russian revolution हुआ आज से सो साल पहले ये पहला example था फिर चाइना में भी Mao Zetung ने बड़े बड़े जमीनदारों से जमीने छीन छीन कर, resources छीन छीन कर चाइना का निर्मान किया एक ऐसे देश का जो communist country है और चाइना के communist country है, एक single party है चाइना में, बट market economy बन गई है, वो profit के लिए काम करती है, वो चाहती है जनता को जाधा से जाधा नौकरिया मिले, वो जानती है कि दुनिया से हमारे देश में अगर investment चाइना में investment आए, तो labor cost कम होनी चाहिए, हमारे labor सस्ता होना चाहिए, उसके लिए Chinese government काम करती है, तो मतलब चाइना के अंदर अब market system आने लगा है, वरना politically आज उनकी सोच अभी भी communist वाली है, तो resources किसी भी देश के, संसाधन, पानी, हवा, minerals, koila, gold, silver, ये सारी चीज़े हैं, they should be utilized for the well-being of all the people, हर जनता के लिए, ये communism के concept को प्रपाउंड करते हैं, रखते हैं, काल सेब को state model, state economy model भी कहा रहाता है, या इसे centrally planned economy model भी कहा रहाता है, centrally planned, central government के द्वारा जो planning की रहाती है, इंडिया ने भी planning का model अपनाए था, आजादी के तुरंत बाद, 12 5 year plan, 12 5 year plan total आए हैं इंडिया में, और last 2017 में खतम हुए, 2012 से 17 तक चला, आखरी, अभी 2017 के बाद से हम आते हैं, planning commission को हटाते हैं, और नीती आयोग लाए थे, 2017 में planning commission का relevance बचा नहीं, हाला कि planning commission तो पहले ही खतम हो गया था, नीती आयोग तो पहले ही आच चुका था, 2015 से, but last 5 year plan, 2012 से 17 तक चला, centrally planned economy भी कहते हो आप, इसी communist model को या इसी state economy model को, बस इसमें variation यह, variant है अलग-अलग, variant समझते हो, जैसे covid के अलग-अलग variant है न, alpha, beta, gamma, तो इसी तरीके से, economy के भी अलग-अलग variant है, जहाँ पर यह हो सकता है सिर्फ central plan decide हो रहा हो, जैसे दिल्ली में बैठ कर, पूरे देश भर के लिए plan बनाया जाए, यह है centrally planned system, एक हो सकता है communist system, socialist system, command economy, command economy मतलब, command मतलब order देना, command चलाना, order देना, के उपर से बैठ कर, सरकार order चला रही है, इसे कहते है command economic system, और यह इनी के school of thought से जुड़ा हुआ है, इनकी सोच से जुड़ा हुआ है, यहाँ पर demand supply को नहीं देखा जाता है, यहाँ पर देखा जाता है, सरकार ऐसा क्या कर दे, जिससे देश में, inequality कम हो, असमानता कम हो, labor की, worker की, farmers की, भलाई हो, उनको exploit ना किया जाए, उनका शोशन ना किया जाए, काल माक्स ने कहा कि, small minorities, अमीर लोगों की, capitalist class की, एक छोटी संख्या, जन संख्या, population, लोग ही, 90% लोगों को नौकरी देते हो, हो सकता है, 10% लोग ही राज करते हो, आज reality है यह, Oxfam नाम की एक रिपोर्ट है, जिसने कहा, कि देश के 1% लोग, देश का 40% से भी जादा resource ओन करते हैं, संसाधन ओन करते हैं, 6000 करोड के घरों में रह रहे हैं लोग, जहां पे 6000 जुग्यां होंगी उनके घर के सामने, आप मेरे बात समझ पा रहे हो, तो सिर्फ चंद लोग ही पूरे देश पर कंट्रोल कर रहे हैं, इस सिस्टम को हटाओ, कम्यूनिजम लाओ, सोशलिजम लाओ, ऐसा इनकी सोच थी, क अगर हम स्टील खरीदते हैं, स्टील आइरन जो है, उसकी कॉस्ट एक लेवल से जादा कम नहीं हो सकती, ठीक है न, कोईला खरीदते हो, एक लेवल से जादा कम नहीं हो सकती, जो पैसा लगेगा, वो लगेगा, बट वरकर्स को कम पैसे में मजबूरी का फायदा उठा कर, कम पैसे में जादा घंते काम करवाए रा सकता है ये वो टाइम था जब छोटे बच्चों से मजभूरी करवाई जाती थी मजभूरी में मजभूरी labor कराई जाता था इंडिया में भी ऐसा होता है Factories Act लाया गया इंडिया में इस वले से दुनिया में ऐसा होता था अरे इनके खुद बच्चे सर्वाइब नहीं कर पाए तो उस समस्या को ढूंडने के लिए इन्होंने अपनी किताब Communist Manifesto लिखी बुलिट बंदूक का भी इस्तमाल करना पड़े गोली का भी इस्तमाल करना पड़े दुनिया में क्रांती लाने के लिए वाइलेंस का भी यूज करना पड़े तो करो ऐसा इन्होंने कहा कि जो ओनर है जो capitalist class है उनको fruit of the labor labor की workers की मेहनत का पैसा share करना होगा ऐसा इन्होंने कहा कि और शांती से ना माने तो violence करो पर resource अपने साथ distribute करो redistribute करो यहाँ पर concept क्या है what to produce क्या बनाओगे जो जनता चाहती है कितने में provide करोगे minimum cost में provide करोगे यहाँ पर profit motive नहीं है यहाँ पर लालच नहीं है पर सर यह तो इतना अच्छा लग रहा है सुनने में तो पूरी दुनिया communist क्यों नहीं है क्योंकि problems है what are the problems there is no incentive to work अब profit नहीं कमा पाओगे क्या incentive बचा आपके लिए there is no incentive to create wealth क्या फायदा कौन करना चाहेगा government ही सब कुछ करेगी government inefficient तरीके से काम करती है corruption होता है government सरकारी दफ्तरों के अंदर भारत में इंडिया में भी ऐसा क्यों हुआ कि air इंडिया जैसी एक सरकारी company को private company टाटा के हाथ में बेचना पड़ा क्योंकि air इंडिया लॉस में थी बहुत ज़्यादा extreme लॉस में थी सरकारी department सरकारी बैंकों में बहुत ज़्यादा losses होते हैं कई बारी क्यों corruption क्यों वो incentive नहीं है work करने का सरकारी नौकरी बैठे रहो जिंदगी काट लेंगे हमें जबकि ऐसा होना चाहिए हमेशा proactive हमेशा sincere अपने काम के लिए हमेशा इस तरीके से काम करना है कि efficiency आए effectiveness आए but there is no motivation to work hard there is no motivation to perform activities there is no motivation to take risk there is no motivation of innovation no motivation to research to develop new things because anusandhaan क्यों करें नवाचार क्यों करें ऐसा क्यों कोई है नहीं आपके लिए motivation इसी लिए capitalist economies मैं innovation होता है research and development होता है नई technology लाई राती है कम cost पर जादा quality देने की कोशिश की राती है पोलेंड के एक philosopher थे 1950 के समय में आसकर लैंगी ने एक परिभाशा दी एक बार इस पर बात करते हैं आसकर लैंगी ये पोलेंड के एक प्रॉपर philosopher economist एक guide थे इन्होंने सुनिये क्या कहा इन्होंने कहा economies decay के रास्ते पर दहन के रास्ते पर नुकसान के रास्ते पर destruction के रास्ते पर जा रही है अंटिल अनलेस वो market socialism अपनाएं जो शुरुवात में चाइना ने और सोवियत union ने reject कर दिया कि हम कभी market socialism को नहीं अपनाएंगे कि socialism तो रहेगा पर दुनिया की factory के तौर पर काम करें दुनिया के लिए काम करें अपने workers को production के रास्ते पर लगाएं फैक्टरी के रास्ते पर लगाएं शुरुवात में माउजे तूंग इसके support में नहीं थे Chinese communist leader पर बात में जाके अलग-अलग leaders आए अलग-अबी जैसे जी जिंग-पिंग है अलग-अलग लोग है वो समझ गए कि market socialism market based model कम्यूनिजम के साथ socialism के साथ अपनाना पड़ेगा ही पड़ेगा और कोई रास्ता नहीं है इसलिए 1980s में USSR के द्वारा दो policies लाए गए एक है परेस ट्रॉइका परेस ट्रॉइका एक है ग्लास नॉस्ट ग को बढ़ावा दिया कि सरकार का criticism करने करो बिजनेस करने करो एक ऐसी ideology आई जहां पर openness transparency को बढ़ावा दिया restructuring करी गई परेस्ट्रॉइका restructuring of the economy, mixed economy की तरफ जाने का बोला, market economy बनने का बोला चाइना ने भी ऐसा ही किया 1980 के समय में, इंडिया से पहले, इंडिया ने तो LPG reforms 1991 में अपनाए थे ना, हमसे काफी समय पहले ऐसा कर लिया और क्योंकि हमसे काफी समय पहले ऐसा कर चुके थे, चाइना आज हमसे जादा तरक्की कर चुका है, अब इंडिया का time है to shine, to walk ahead तो USSR में problem ये होई, कि USSR कोई एक देश नहीं था, उसमें रशिया भी था, कजाकस्तान भी था, उजबेकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, तजीकिस्तान, यूक्रेन, बेलारूस, अलग अलग कंट्रीज उसका part थे, there was a big union, अब एक बड़ा परिवार होता है, तो उसमें लोगो पैदा हुई, और 1990s तक आकर USSR टूट गया, बट गया, और अब सिर्फ रशिया बचा है, USSR का remnant, बाकी सब कंट्रीज इंडिपेंडेंट रिपब्लिक के तौर पे या डिक्टेटर्शिप या डेमोक्रेसी के तौर पे काम कर रहे हैं, और आज उसी USSR के दो देश एक दूसर वरना ऐसे सर्वाइव नहीं कर पाएगी सोशलिजम के साथ, मार्केट सोशलिजम चाहिए, वरना एकॉनमी डिके होने लगेगी, क्योंकि इनोवेशन का कोई अंदर से आपके लिए मोटिवेशन नहीं है, 1980s तक आते आते एकॉनमी इसको खुद को रेक्टिफाई करना और ने, ओपन डोर पॉलिसी, इंडिया ने ओपन डोर किया, 1991 में, चाइना, 1980s में कर चुका था, 1980 में कर चुका था, लोग समझने लगे दूसरे देशों के कि चाइना में सस्ती लेबर है, जाके उनका इस्तमाल करो, बिजनेस दो उने, फैक्टरीस खोलो, आज देख गया, शंगाई हो गया, बीजिंग हो गया, इट इस फैक्टरी ओफ दे वर्ल्ड, और अगली फैक्टरी ओफ दे वर्ल्ड, इंडिया बन सकता है, तो चाइना ने इसकी तयारी, 1970, 1980 सही कर ली थी, जो समझ गये थे, कि अब ओपन डोर पॉलिसी के तहत, इकॉनमी को ओपन क 2021 में है, जब हमें LPG reforms करने पड़े, अब LPG, LPG बोलतो रहा हूं, LPG है क्या, L का मतलब होता है, liberalization, LPG, liberalization, पहले क्या होता था, सरकार, government, कोई भी business करना चाहते हो, सोई से लेकर हवाई जहास बनाने का, you have to take government permission, आपको सरकार से उनुमती लेनी होगी, license लेना होगा, फिर permission भी ले लिया, business भी कर रहे हो, उसके बाद, सरकारी, अफसर, सरकारी, बाबू, सरकारी, officer, आके छापा मारते थे, बार-बार, interfere करते थे आपके काम में, ब्रश्टाचार होता था, corruption होता था, labor inspector, अलग-अलग factory inspector, they used to take money from you, second, only government sector was dominant, government sector had no competition, बहुत, बहुत कम competition था, private sector के पा अगर आपने एक picture आई थी, गुरू मुवी, अभिशेक बच्चन की, तो उसमें देखा होगा एक dialogue है, कि सरकार हमें business कहां करने दे रही है, कितना बनाना है, कैसे बनाना है, सब कुछ तो सरकार बता दे रही है, Lastly हमने globalization किया, हम जान गए, कि हमारी आबादी है बहुत बड़ी, population है बहुत बड़ी, अगर foreign investment इंडिया में आएगा, बड़ी-बड़ी brands, बड़े-बड़े businesses आएंगे, McDonald's, KFC, Burger King, Reebok, Puma, Nike, Pepsi, Coca-Cola, यहाँ पे consumer products बेचेंगे, पैसा कमाएंगे, हमें tax देंगे, और हमारे द investment आएगी तो देश तरक्की कर पाएगा, पैसा निवेश होगा हमारे देश की तरक्की के लिए, foreign direct investment से, इंडिया में आके factories खुलेंगे, लोगो जॉब मिलेगी, car manufacturing, phone manufacturing, electronic manufacturing, तो LPG reforms, liberalization, privatization and globalization, यह तीनों सुधार होए, liberalization में private companies business करना चाहती है, license जो लेने की इतनी सारी restriction हो के सरकार से अनुमती मिल जाती थी, privatization को बढ़ावा दिया, private company started competing in the economy, सरकारी company, private company, आज देखो न, Tata Steel है, Jindal Steel है, तो Steel Authority of India Limited जैसी एक सरकारी company भी है, आज competition हो रहा है, कुछ company है, survive नहीं कर पाई, competition, air India, air India को privatize करना पड़ा, MTNL, BSNL survive नहीं कर पाएंगे, तो हो सकता है, उनको भी privatize करना पड़े, privatization के फाइद नुकसान नहीं बता रहो, मैं आपको एक concept बता रहो, कि normally ऐसा होता है, तो LPG reforms इंडिया में किये, and why were they performed, so that our economy can grow in the long term, हम survive कर सकें, वरना तो क्या होता, कि अगर इंडिया के अंदर ऐसा system ना लाया जाता, तो देश में, जनता के पा आप इंडिया के भार से oil खरीते थे, gold खरीते थे, हमारे पास दो हफ़ते का पैसा बचा था, और यह आपके prelims exam में पूछा जा चुका है question, जिसे कहा रहाता है term को import cover, import cover हमारे पास दो हफ़ते का रह गया था, two weeks का, only two weeks of import cover, अगर LPG reforms नहीं करते, जब मन्मोन सिंग जी व हमारे पैसा ही नहीं बचा था, अज जो पाकिस्तान का हाल है, दूसरे देशों से उधार ले लेकर जीना पड़ रहा है, वैसा ही हाल हो जाता, we changed our economic system, तो एक socialism और communism की बड़ी problem यह है, कि economies को अपने आपको reform करते रहना होता है, restructure करते रहना होता है, वरना वो economy survive नहीं हो प depression देखा, काल मार्क्स का सिद्धान्त, ये भी countries accept नहीं कर पा रहे थे पूरी तरीके से, एक नया concept आया, जो की John Maynard Keynes के द्वारा दिया गया है, जे एम कीन्स, थे ए बिरिटिश एकॉनमिस्ट, पर इनकी policies अमेरिका के लिए जादा applicable रही, जान मेनार्ड कीन्स के सिद्धा की वज़े से ही, आज हमारे पास mixed economic system है, इन्होंने अमेरिका की economy देखी और कहा, कि सरकार हर चीज से हाथ पीछे खीच लेगी, तो business कैसे चलेगा, if government does not interfere or supervises or manages the government, government does not manage the economy, how will the country survive, और इनके concept को mixed economy का concept कहा गया, mixed economy का मतलब है, that the private sector and the government sector will coexist, निजी शेत्र और सरकारी उपक्रम साथ मिलकर काम करेंगे, आपस में प्रतिसपरदा करेंगे, they will be competing with each other, और ये concept आया, mixed economy के तहित, आपस में ही competition है, अमेरिका में सबसे पहले, जब सरकार समझ गई means के concept के, जॉन मेनार्ड कीन्स के concept को, तो they started investing in the public welfare, जनता के पास खाने के लिए पैसा नहीं था, तो सरकार समझी की जनता से कुछ काम करवाओ, जैसे इंडिया में मनरेगा है ना, महात्मा गांधी नैशनल, Rural Employment Guarantee Act, जिसमें 100 दिन का आपको काम दिया रहाता है, guaranteed, अगर काम नहीं मिल रहा तो 100 दिन का पैसा तो मिले पार दे या ना दे, जिससे लोग अपना पेट तो भर सकते ना, टीस दे कें फीड देंसेल्स देर फैमिलीज, similar थिंग हैपने इन यूएसे, हूवर डैम बनाया गया, Grand हूवर डैम, एक बहुत बड़ा बांध, ताकि नदी के पानी को, रिवर के वाटर को चैनलाइस किया पैसा आएगा, पैसा कमाएंगे, तो पावर्टी कम होगी, देखा, एक साथ तीन चीज़ों पर हमला किया, उसके इलावा, एक बार डैम बनेगा, तो जिसकी वैसे डिजास्टर आते थे, नुकसान होते थे, बाड़ हो जाती थी, वो नहीं होगी, तो सरकार का पैसा बचे है, तो इन्होंने कहा कि गवर्वर्मेंट को चीज़ें अपने हात में लेने ही पड़ेगी, गवर्मेंट जस कांट पूल इस हांट फ्रम अड़े मेंगा, इसलिए इनके कॉनसेट, इनके मॉडल, इनके सिस्टम के अंदर, यही सबसे बड़ा चेंज आया, जौन मैनार्ड कीन्स के, कि इन्होंने Mixed Economic Model को बढ़ावा दिया, which is a great thing इंडिया ने भी इसको अपनाया इंडिया में 1991 से पहले जातर Government Organization थी Public Sector Undertaking थी 1991 के पास Private Sector और Public Sector मिलकर Competition करने लगे ताकि देश तरक्की कर सके, हमारा देश ग्रो हो सके इंडिया में हमने Mixed Economy का मॉडल अपनाया, अपनाना शुरू किया जो अमेरिका 1930 में पहले ही कर चुका था जो अपने Economic Depression से बाहराने के लिए कर चुका था अमेरिका ने इसको एक Last Resort की तरह यूज किया था अंतिम रास्ता, आकरी रास्ता क्योंकि अमेरिका कुछ भी कर रहा था अपनी Economic Problems को दूर नहीं कर पा रहा था Economic Depression से जूर नहीं जा पा रहा था फिर अमेरिका ने वापस Capitalism के मॉडल पे चलना शुरू किया दुनिया का अगर कोई पहला देश है जिसने जॉन मेनार्ड कीन्स के सिद्धान्त को पूरी तरह अपनी पॉलिसी के लिए इंप्लिमेंट किया तो इट वस फ्रांस 1944-45 में National Planning का Concept शुरू किया फ्रांस ने 1944-45 में इंडिया ने भी 1947 के बाद Planning Commission मनाया इंडिया ने भी इंडिया के अंदर Economic Reforms लाने शुरू करे बट फ्रांस हमसे पहले कर चुका था 1944-45 में जहां पर National Planning फ्रांस ने Adopt करी ताकि अपनी एकॉनमी को Modify कर सके गरी भी दूर कर सके World Bank भी आज कहता है कि सरकार का Intervention, हस्तक शेप, Involvement Economy में होना चाहिए Just Imagine अगर इंडिया में RBI नहीं होता तो क्या होता जितने भी बैंक्स हैं, सरकारी, प्राइवेट अपनी मनमर्जी से कुछ भी कर रहे होते Yes Bank का Best Example है Yes Bank ने अपने Customers के साथ Fraud किया इसलिए उनके उपर आज Case चल रहा है अगर आप बाकिफ है नहीं है तो मैं Banking की Class में वो Case चल रही बिसकस करूँगा Mains के लिए काफी Important रहेगा तो Government का Intervention होना जरूरी है जैसे Stock Market को Regulate करने के लिए इंडिया में SEBI है जैसे Banks को इंडिया में Regulate करने के लिए RBI है ऐसी अलग-अलग इंडिया में Organization है जो Market में जो हमारे Businesses में सब कुछ सही तरीके से चले जनता के साथ कोई भी Fraud ना हो Corruption ना हो Scam ना हो Loss ना हो जनता की Social Economic Needs पूरी हो वो Mixed Economic Model इंडिया अपना चुका है जहां पे Government and Private Sector are Competing with each other जहां पे Profit Motive के लिए काम किया जा रहा है At the same time सरकार चाहती है जनता की भलाई भी हो Government भी जनता की भलाई कर सके Please remember that जहां पे सिफ Profit Earing नहीं Public Welfare भी होना चाहिए Competition भी होना चाहिए Rules होने चाहिए Regulation होना चाहिए Tax होना चाहिए कि अमीरों से Tax लेकर गरीबों में जनता के लिए भलाई के लिए सरकार बाट सके Distribute कर सके Distribution सिस्टम होना चाहिए यहां पर What to produce क्या उत्पादन करना है जो Central Question सबसे Important Question है What to produce जो भी Social Welfare के लिए जरूरी हो जनता की भलाई के लिए जरूरी हो तो इसी लिए आपको यह concept बहुत important देखने मिलता है John Maynard Keynes का Mixed Economy का आशागरतों ही बात आपको समझ आई होगी Mixed Economy is at the center एक थी Command Economy जो मैंने Karl Marx की concept में समझाई जहां पर Government सारे Resources ओन करती है Government regulate करती है कौन सी चीज किस दाम में भी किए कि सब सरकार बताती है Market Economy में प्राइवेट सेक्टर होता है Freedom है To Start Your Own Business Supply और Demand इनका एक relationship होता है जो हम Micro Economics में पढ़ेंगे तब एक बार फिर समझाऊँगा But Mixed Economy is at the center I hope you understand this First things first Economy में कितने सेक्टर होते हैं अब दुनिया ना Normally तीन सेक्टर मानती है Three sectors are there The world believes in it इसको असान तरीके से समझाने के लिए ही तीन सेक्टर बोल जाते हैं वरना एक और definition है कि Economy को पाँच सेक्टर में बाटता हो देखो सबसे पहले आप बिस्किट खाते हो बिस्किट जो आप खा रहे हो वो मैदाया आटे से बना It is made out of flour अब वो कहां उकता है जमीन में ही तो उकता है पहले उसका पौधा उकता है उसको Primary सेक्टर कहते है Primary मतलब प्राथमिक मतलब पहली बार वो चीज ग्रो हुई है अब वही गेहूं आपका Factories में जा रहा है Factories में गेहूं पिसकर आटा या मैदा बन रहा है Yes or No यह आपका Secondary सेक्टर हो गया जहां पर Industries है बड़ी-बड़ी मशीने हैं उन मशीनों के माध्यम से Processing हो रही है Factories में काम चल रहा है Labor को काम Workers को काम मिल रहा है इसके इलावा Third सेक्टर होता है Tertiary सेक्टर अब वो आटा आपने Packet में बंद कर दिया जैसे शक्ती भोग आटा होता है आशिरवाद आटा होता है Packet में बंद है Now you need Salesman to sell it You need Delivery guys आपको Delivery करने के लिए कोई चाहिए जो लोगों के घर पर Delivery कर सकता है आपको चाहिए Bank से पैसा क्योंकि अगर आपको इतना बड़ा कुछ काम Establish करना है You need Money तो ये सब सर्विस प्रोवाइड करने वाले लोग Tertiary सेक्टर का Part माने जाते है Tertiary सेक्टर का ही मतलब यह है Third सेक्टर जो की ये सारी facilities प्रोवाइड करता है आम जनता को अगर आप sectors of economy देखेंगे Tertiary सेक्टर वो सेक्टर होता है जहाँ पर सारी economic activities Services से linked होती है और बाकी sectors को अपना काम चलाने के लिए मदद करती है जैसे for example अगर गाओं से ट्रैक्टर में समान भरके आप industry तक ले जा रहे हो तो ये क्या transportation sector service sector का part नहीं है अच्छा इसके साथ साथ आपको देखने मिलेगा packaging and storing कोई चीज़ packet में बंद करना store करना क्या है service sector का part नहीं है ये सब आपका tertiary या service sector इसको आप service sector बोलो tertiary sector बोलो एक ही बात है primary मतलब पहला, secondary मतलब दूसरा, tertiary मतलब तीसरा तो service sector तीसरा होता है third sector होता है तो बाकी सारे sectors को tertiary sector या service sector की जरूरत रहती है इसी लिए tertiary sector service provide करता है इसको आप एक और अंग्रेजी का शब्द इस्तमाल करते हैं auxiliary sector भी कहते हैं auxiliary मतलब help करने में मदद करने में, backup के तोर पर support करने में अब we can just look at service sector and say that there are three sectors in the economy बस ये तीन को ही हम मान सकते हैं, तीन सेक्टर दोते हैं but हम service sector को दो और पार्ट में break करते हैं service sector was the third sector हम fourth and fifth sector में भी जा सकते हैं fourth and fifth में क्या आएगा एक-एक करके देख लेते हैं, fourth and fifth sector में क्या क्या आता है fourth sector को आप quaternary sector कहते हो quaternary quarter मतलब 4 होता है तो जैसे साल में 12 महीने होते हैं, 12 महीने को अगर 3-3 महीने में बाट दो तो quarter हो गया तो इसी तरीके से quaternary का मतलब 4 quaternary sector के अंदर क्या आता है देखिए जो भी ऐसी industries है example के तोरपे IT sector example के तोरपे मैं जो काम कर रहा हूँ teaching, research and development कोई PhD कर रहा है इसके साथ-साथ कोई भी call center, software engineer जो service provide कर रहे हैं call center में बैठे होई workers जो service provide कर रहे हैं ये सब आपके quaternary sector में आते हैं इनकी पहचान क्या होती है कि knowledge based sector है जहां पर आपका brain power use हो रहा है बाकी sectors में आपका muscle power use हो सकता है जैसे agriculture है, primary sector आपकी muscle power service sector, secondary sector है secondary sector है secondary sector में, industries में, फैक्टरियों में आपका muscle power use हो सकता है but quaternary sector के अंदर माफ कीटेगा quaternary sector के अंदर आपका हमेशा fourth part जो है उसमें knowledge इस्तमाल होता है यह knowledge defined है यह knowledge based है तो quaternary sector is related to knowledge यह बड़ा role play करता है in defining the quality of human resource economy has किसी भी अर्चवस्ता में किस प्रकार मानव संसादन human resource है वो इस fourth sector से पता जलता है जैसे doctors, engineers, chartered accountants, teachers PhD holders यह सब लोग इस sector में आते हैं बट इसके साथ साथ एक और सेक्टर है जिसको हम कहते है quinnery quinnery मतलब पाँच पाँचवा quinnery सेक्टर पाँचवा सेक्टर यह किस से जुड़ा हुआ है मैं एक image दिखा के आपको समझाना चाता हूँ primary sector तो आपको समझ आ गया agriculture, dairy, fishing, forestry वो चीज जो जमीन से जुड़ी है जैसे for example जमीन में फसल बो रहे हो ठीक है न गाए भैस अगर पाल रहे हो तो उनको चारा जो है fodder जो है वो जमीन से उगा के खिला रहे हो मचली पगड़ रहे हो तलाब भी तो जमीन पे है mining कर रहे हो कोईला, सोना, चांदी इसकी mining कर रहे हो इस सब primary sector है which is related to land which is related to a land a piece of land इसके अलावा secondary sector यहाँ पर पूरा manufacturing पर focus रहता है यहाँ पर जैसे for example कपड़ों की manufacturing biscuits, गाड़ी, कुरसी, टीवी mobile phone यह सब इसमें आता है third, third tertiary sector है आप मेरे पीछे देख सकते है मैंने एक image आड़ की हुई है जहाँ पर doctors है जहाँ पर lawyers है जो service provide कर रहे है वो आपका tertiary sector में आता है tertiary sector में services भी आती है पर इस tertiary sector को और दो parts में break कर सकते हैं quaternary and quinary और उसी को मैं image से explain कर रहा हूँ primary sector समझ आ गया आपको अब दूसरा animation देखिए secondary sector में industries है अब तीसरा animation देखिए in the third sector TCS, Wipro, Infosys बड़ी-बड़ी company हों में जो software engineers, IT personnel बैठे है यह आपका quaternary sector का part है but sir, quaternary और quinary के बीच में क्या difference है this can be cleared very easily with a single image quinary sector जब मैं खोल रहा हूँ तो एक image दिखा रहा हूँ जहां पर यह कौन है? यह ministers है यह top politicians है leadership position में जो politicians है, वो है यह कौन है? Google के CEO है यह भी अपनी company में top position में है तो किसी भी organization में top में बैठे हुए लोग जिनका काम क्या होता है? decision making करना company में कौन सा product बनाना है, नहीं बनाना कौन सी service लेनी है, नहीं लेनी यह सारे decision बड़े-बड़े CEO, CFO, MD ऐसे लोग लेते हैं और government के अंदर जहां पर आप जो government का part बना चाते हो which is the bureaucratic sector bureaucracy आप लोग जो senior position में हो secretary है, कोई DM है, कोई SDM है topmost position का part है जिन से देश के उपर impact पड़ता है तो आप भी quinary sector के अंदर आते हैं तो private sector जिसमें corporates और government sector जिसमें bureaucrats हैं इन दोनों से जो topmost position के लोग हैं, जहां पर topmost decision making करनी होती है which has impact on a wide scale वो आपका quinary sector में देखा चाता है यह बात याद रखीगा क्योंकि quinary sector के लोग अपनी brain power का इस्तमाल करते हैं उसके साथ-साथ उनके अंदर leadership skill होनी चाहिए तो यह 5 sector होते हैं जान बूच के मैंने इसलिए आपको रुक कर फिर से एक बार सारी images दिखाई कि primary whatever you are gaining from agriculture, secondary whatever you are gaining from factories and tertiary whatever you are gaining by providing services जो भी आप सेवा प्रदान करके कर रहे हो tertiary को मैंने दो और पार्ट में ब्रेक किया quinary और quaternary quinary के अंदर आपको leadership position देखने मिल रही है quaternary के अंदर आपको IT sector में काम करने वाले लोग देखने मिल रहे हैं या जो knowledge based industries है knowledge based economy है उनमें काम करने वाले लोग देखने मिल रहे हैं अब सबका सबसे बड़ा यही सवाल होगा के सर हम distinct नहीं कर पारे quaternary के बीच का difference देखो एक software engineer क्या होगा वो होगा quaternary sector के अंदर उस company का MD, CEO, CFO क्या होगा वो होगा quaternary sector के अंदर वो company पूरी वो जाता है, I think this is clear now कि यह पांचों sector कौन से होते हैं technically हम अपनी definition तीन पार्ट में ही रखते हैं primary, secondary, tertiary बट इसको quaternary और quaternary में भी break किया जा सकता है, तोड़ा जा सकता है next, आगे चलते हैं अब Rostov नाम के एक economist हुँ हैं जिन्होंने एक model दिया है उस model पर मैं चलता हूँ जिसको Rostov's model कहते हैं यह हैं शक्स जिनकी मैं बात कर रहा हूँ www.rostov नाम है दुनिया में जब भी economies तरक्की करती है transition करती हैं, सब दुनिया में पहले agriculture dependent या agriculture dominant ही रहती हैं अगर आपने R.S. Sharma ancient history की किताब पढ़िये तो उसमें बताया है शुरुआत में इंसान एक hunter gatherer होता था पेड से कोई फल गिरा उठा के खा लिया जानवर का शिकार किया उसका meat खा लिया बिना पकाए भी खा लिया without even cooking it क्योंकि पेट तो भरना ही था तो पहले इंसान hunter gatherer होता था दीरे दीरे रुख कर एक स्थाई व्यवस्था एक stable system उन्होंने अपनाना शुरू किया वे देवर domesticating animals गाय भैस पालना शुरू किया उससे उन्हें meat और डूद और अंडा मिल जाता था गाय भैस बकरी से और poultry से मुर्गियों से ऐसे इन्सानों ने domestic life एक साधारन जीवन शुरू किया एक जगे से दूसरी जगे खाने की तलाश में घूमना उन्होंने बंद किया उसके बाद जैसे ऐसे civilization बढ़ती गई इन्सान जो है वो agriculture की तरफ जाने लगा एक जगे टिक कर एक खेत में फसल बो कर उसे उगा कर हम अपने पूरे साल भर का इंतिजाम कर सकते हैं we can grow crops and we can feed our family for the rest of the year this was invented by this was something which humans came to know about agriculture ही dominant था इंडिया में भी 70-80% population at the time of independence were dependent on agriculture सतर से प्रतीशत क्रिशी हमारे देश की agriculture population थी जब 1947 में हम आज़ाद हुए थे दुनिया में बाकी देशों ने टेक ओफ जैसे हवाई जहाद टेक ओफ करता है न उपर की ओर टेक ओफ करना शुरू किया जहां पर agriculture से वो industrial sector की तरफ बढ़े जहां पर सबसे पहले ग्रेट ब्रिटन जो यूके था जिन्हों ने आकर हम पर 200 साल राज किया उस ब्रिटन ने सबसे पहले इंडस्ट्रिलाइजेशन शुरू किया अब आपने अगर NCRT पढ़ी होंगी तो spinning wheel सुना होगा आपने जैनी सुना होगा आपने steam boat सुना होगा आपने steam boat जिसमें से धुआ निकलता था steam निकलती दिस वोस्ट सिग्निफेकंस वो boat एक जगह से दूसी जगह तक जा सकती थी बड़े बड़े फिर steamers बने ship बने railway steam के concept पे चलने लगी उसके लावा आपका कपड़े manufacture करने के लिए पहले हाथ से आपको सारा धागा जो है जो material है खटा करना पड़ता था then machines came about, machines का इस्तमाल होना शुरू हुआ तो सबसे पहले Great Britain में फिर France फिर US, Germany, Sweden, Japan Russia, Canada, Argentina इन देशों ने इस प्रकार तरक्की दीरे-दीरे करनी शुरू करी जहां पर ये agriculture से move करके industrial sector की तरफ जाने लगे देश मतलब basically जैसे ऐसे developed countries grow करते गए agriculture छोड़ा और उनकी population industry में, factoryों में shift होने लगी industrial revolution और द्योगे क्रांती आने के बाद WW Rostov ने 1960 में concept दिया कि कोई भी देश तरक्की करता है तो 5 status से गुजरता है linear state होती है linear मतलब ऐसी एक line खिषती है जहां पर agriculture से industry, industry से service sector, फिर service sector में भी quaternary और quinary sector को बढ़ावा दिया जाता है but unique case है हमारा South East Asia का हम लोग take off तो करते हैं पर agriculture से industries की तरफ नहीं हमने take off किया agriculture से towards what agriculture से towards service sector जिसको कहा जाता है leapfrogging जो मैं एक animation के माधियम से आपको दिखाना चाहता हूँ अभी आप यह मेंड़क देखिए यह इस first sector पर बैठा है technically अगर इसे अगली sector पर जाना है, first से second पर move करेगा, इंडिया भी first sector से second sector पर move करनी चाहिए थी, कि खेतों से निकल-निकल के लोग, agriculture से निकल-निकल के लोग, फैक्टरियों की तरफ जाए industries की तरफ जाए और industrial output में contribute करें अरे बड़ी-बड़ी फैक्टरियां लगेंगी इंडिया के अंदर तभी तो देश तरक्की कर पाएगा but इंडिया की growth स्टोरी बड़ी उनिक थी, सिर्फ इंडिया की नहीं हमारे पड़ोसी, साओट एस्ट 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 कांटरी भी बड़ी उनिक थी जिसमें इंडोनेशिया, फिलिपीन्स, थाइलंड, विएतनाम पा I can't say that because they haven't grown properly पाथ नो, I still they are figuring out की industries कौन सी बढ़ावाद है some industries which are helpful for the country or the bomb making industry so I can't take that name Thailand, Vietnam, Philippines Indonesia, India ये सारे देश agriculture से service sector की तरफ बढ़े कुछ देशों ने अपने अंदर और services भी प्रोवाइट करी terrorism 101 bomb making services, BMS different different services I will not take the name तो मैं तो बताना चाहा हूँ on a very lighter note it was said with all due respect to our neighbor country इंडिया और ये सारे देशों ने agriculture से चलांग मारी और बड़ी चलांग मारी सीधा tertiary sector, service sector पर move कर जाये इंडिया ने तो 1991 के बाद खास तोर पे जहांपे Infosys, Wipro, Tata Consultancy Services और कई सारी foreign companies इंडिया आई बेंगलूरू, Silicon Valley of India हाइदराबाद, साहिबाबाद गाजियाबाद, नौहिटा इस बिकेम गुरुगाओं, गुरुग्राम as it is called इस बिकेम इस बिकेम इस आईटी हब्स especially Bengaluru business process outsourcing companies came यहाँ पे offices खोले इंडिया में बैट कर services provide की जा रही थी US, UK, around the world और हमने primary से सीधा चलांग मारी tertiary sector में अब मैंने यहाँ पे एक मेंड़क क्यों रखा है बिकेमिक्स का ही concept इसे कहा जाता है leap frogging जैसे मेंड़क फुदकता है एक जगे से दूसरी जगे वैसे हम भी कूदे है हम बस बीच में secondary sector मिस कर गए इंडिया has left the secondary sector हमने industries को उतना promote नहीं किया, मैं नहीं कहा रहा industries बिलकुल ही नहीं इंडिया में इंडिया में है, but क्या जितना China ने promote किया but क्या जितना Taiwan ने promote किया, जितना South Korea ने promote किया, क्या हमने भी उतना promote किया, ये सवाल बनता है and it is very simple and very clear कि नहीं किया हमारे देश में tertiary sector का स्यादा बोल बाला रहा अब आप logic सोचिए, ऐसा क्यों रहा क्योंकि इंडिया में 200 साल अंग्रेज़ों ने राज किया, तो English speaking community थी, people who could speak very easily in English दूसरी बात, इंडिया के अंदर education के लिए हमेशा से एक quest एक शुरुआत से ही, मम्मी पापा कहते थे पढ़ लो, number ले आओ, engineer बन जाओ, डॉक्टर बन जाओ बच्चों के career के पर काफी focus था, जहाँ पर western civilization, western culture मैं लोग इतना focus नहीं कर रहें college ही चले जाएं, वही बहुत बड़ी बात है इंडिया में लोग बहुत जादा education की तरफ तयार रहते थे education लेने के लिए, hard working individuals हैं Indians, और सिब इंडियन्स नहीं, Southie Station Countries के लोग भी बड़े महनती लोग है तो इंडिया बहुत suitable रहा उसके लावा, यहाँ government के initiatives जैसे LPG reforms हो गया या अलग-अलग सरकारों ने राजय सरकारों ने भी, state governments ने भी initiative दिखाया और कोशिश करीब बढ़ावा दे सके जादा से जादा economic growth and development को अपने देशों में, तो इंडिया ने leapfrogging करी, secondary sector को छोड़कर, tertiary sector में जादा move करना शुरू किया, और population तो हमारी, आज भी primary sector में जादा है, अभी भी 50% के करीब देश की अबादी, directly और indirectly agriculture पे dependent है बट स्टिल, contribution GDP में, tertiary sector जादा दे रही है, service sector जादा दे रही है तो आप ये बात समझ गरोंगे, that we have leapfrogged, दुनिया में, जो एक linear system होता है हमने कहा हम नहीं मानते, हम इस linear system को नहीं मानेंगे हम लोग industries से जादा service sector को तवज्जो दे रहे थे अब देखिए, आज क्या हो रहे है आज इसका उल्टा हो रहे है, इसका reverse हो रहे है आज make in India को बढ़ावा दे रहे है इंडिया में आओ, इंडिया में factory आँ खोलो आज हम इंडिया में बढ़ावा दे रहे है कि इंडिया में industries खोलो, चाइना मत जाओ ठीक है ना आज हम कोशिश कर रहे है जिसमें भारत सरकार ये कह रही है कि अगर आप electronics manufacturing में हो automobile manufacturing में हो या कुछ ऐसे sector जो government चाहती है हमारे देश में बढ़े तो production जितना जादा करोगे उत्पादन जितना जादा करोगे उतना आपको क्या दिया जाएगा उसी से link करके आपको incentive दिया जाएगा ये भारत सरकार ने योजना शुरू करी थी जैसे for example अब तक 100 unit प्रेड्यूस करते थे 100 units अपनी factor ही में अब 120 units प्रेड्यूस करो you will get incentive for 20 more units इसलिए इसे PLI scheme कहते है जो extra production होगा उसके लिए तुम्हें incentivize किया जाएगा तो हमारी economy Rostov के हिसाब से पहले agriculture से industry, industry से service sector पर ग्रो होनी चाहिए उल्टा हुआ agriculture से service sector और अब जाकर हम industry को भी बढ़ावा देने क्योंकि industrial sector बहुत जादा employment प्रोवाइड कर सकता है तो एक exception रहा इंडिया और इंडिया के पडोसी South East Station countries इस चीज़ में जो की अपने देश में agriculture से service sector में लोगों को धकेल दिये गए और अब जाकर हम industries को भी बढ़ावा दे रहा है तो these countries moved from agriculture to service sector ठीके नहीं जहाँ पर industries को उतना expansion नहीं मिल पाया meanwhile कुछ पडोसी देश हैं हमारे जिन्होंने बहुत industrial expansion किया China, Taiwan, Korea यहाँ पर industries को बहुत बढ़ावा मिला इसी से अब एक जुड़ा हुआ concept में बात करूँगा Washington Consensus, Beijing Consensus and Santiago Consensus कि कैसे इन देशों ने एक फैसला किया कि अब हम अपने economic system को change करेंगे कैसे transition किया कैसे agriculture से industry की तरफ गए agriculture से service sector की तरफ गए सबसे पहले, दुनिया में सबसे popular system रहा, वो था Washington Consensus, और नाम से समझा रहा है Washington US में है, तो इसका mark दर्शन कौन से देश ने दिया होगा इसका mark दर्शन US ने दिया Washington Consensus एक ऐसा system है, एक ऐसी policy है कैसा method है जहां पर America और America के mark दर्शन में international multilateral institution वाओ, that's a very heavy word international multilateral अंतराश्ची स्थर पर काम करने वाली multilateral multilateral मतलब कई सारी countries में काम करने वाले institution जैसे World Bank, जैसे IMF, इनके माधियम से America और Western countries की डो policy होती थी वो दुनिया भर में फैलाई गई, अगर मैं आपको बोलू कि तुम जो कर रहे हो गलत कर रहे हो, ये मत करो, जो मैं कह रहे हो मेरी बात मानो, तो क्या आप मुझे एक तानाशाह मानोगे, will you consider me to be a dictator, वैसा ही काम कुछ IMF, World Bank जैसे organization ने किया, in the garb of promoting economic stability, लोगों को एक चलावा, एक दिखावा, एक दिखावा किया, उनके आगे चलावा किया, और I am not criticizing them, I am just criticizing the way it was done, कि free market economy के concept को दुनिया भर में बढ़ावा दिया गया, और दुनिया में अलग-अलग देशों को मजबूरी में ऐसा करना पड़ा, कि उन्हें अपनी economy को free market economy बनाना पड़ा, story of India, India was a closed economy, हमने अपने दर्वाजे बंद किये वह थे, पर यह sustainable नहीं था, क्योंकि हम भले ही भाहर से कुछ ना बेच हैं, भाहर दूसरे देशों को कुछ ना बेच हैं, पर हमें भाहर से खरीदना तो पड़ता ही है, हमें oil खरीदना पड़ता है, गोल्ड खरीदना पड़ता है, हमें दवाईयां खरीदनी पड़ती हैं, इंडिया दूसरे देशों से दवा के समान खरीद रहा था, but other countries which were supplying these goods, they were not buying from us, वो देश हमसे तो कुछ खरीद नहीं रहे थे, हमसे उतना जादा सेल इंडिया के बाहर नहीं होती थी, बाहर से हम oil, gas, petrol, diesel, gold, यह सब खरीद रहे, तो हमने closed economy खुद को बनाया हुआ था, but problem क्या हुई, problem यह हुई कि हमारे पास फिर बाहर से खरीदने के लिए dollar ही नहीं बचे, रुपे में वो payment ले नहीं रहे थे, और किसी currency में इंडिया payment कर कैसे पाएगा dollar था नहीं, तो हमारे पास क्या थ terms and conditions apply वाला star लगाके, कुछ conditions fix कर दी, और वो conditions इस Washington consensus से जुड़ी होई है, जो आप समझने जा रहे हैं, जब भी किसी देश के अंदर economic policy change करने की कोशिश की जाती है, एक package, एक help, एक assistance दी जाती है, तो उसके लिए Washington consensus का इस्तमाल किया जाता है, where reform policy package is provided, कि आप हमसे पैसा ल आने होंगे, जैसे की capitalism के concepts को अपनाना होगा, profit making को बढ़ावा देना होगा, दूसरे देशों से आने वाली कंपनियों को रोको मत, उन्हें भी आने दो, उन्हें भी business करने दो, ये सारे institution जो उनका मैंने नाम लिया, World Bank, इसके साथ साथ IMF, ये कहां पर है, Washington, USA में है, USA में ह और क्या है, अमेरिका की finance ministry, एक तरीके से अमेरिका की concepts को ही पूरी दुनिया के उपर ये छापते गए, दुनिया के उपर spread करते गए, और ये idea, US के एक economist थे, जिनकों ने पूरे दुनिया में ये concept को popularize किया, जिनका नाम था, John Williamson, John Williamson ने जान बूच के इस चीज़ को पू governments उधार लेती है, debt लेती है, fiscal deficit करती है, एक limit से जादा, आपकी income है x rupees, आपने ले लिया उधार y rupees का, तो आप चुका कैसे पाओगे, तो ये जो उधारी है, ये जो fiscal deficit है, fiscal deficit अभी के लिए आप मतलब समझ लो, इसका मतलब होता है उधार लेता, जिक है, जो government पैसा उधार पे लेती है, I will explain in upcoming lectures also, तो fiscal deficit जो उधार लिया जा रहा है, जो debt लिया जा रहा है, उसको avoid करो, दूसरी बात, second point, replacement of public spending from arbitrary subsidies to provision of kree growth और pro growth potential, मतलब basically, आप पैसा जो है, अब तक बेकार के शेत्रों में डाल रहे थे, जैसे कि किसानों को subsidy देना, इनके दोरा बेकार कहा जा रहे है, किसानों को subsidy देना, free में healthcare facility provide करना, उसको छोड़ कर, आप ऐसी चीजों में डालो, जो की जादा से जादा फाइदे मंद हो सकती हैं, जैसे कि infrastructure better करना, invest करना, तो जैसे पाकिस्तान में फिलाल ये हाल है, कि government public क के लिए बहुत जादा चीज़ें free में बाटती रहती थी, जैसे उनका economy, उनकी economy बहुत जादा crisis में चली गए, तो आप जो जनता के लिए इतना उधार दे रहे हो, जनता के लिए उधार लेकर पैसा खर्च रहे हो, don't do that, rather move towards infrastructure creation so that it can help in public well-being, आप infrastructure बनाओ जनता की भलाई क करो, जनता पर जादा से जादा tax लगाओ और जादा से जादा लोगों पर tax लगाओ और उनसे जादा से जादा tax collect करने की कोशिश करो, ये third point था, और points देखते हैं, tax reforms की बात मैंने बता दी, interest rates which are determined by the market, जैसे कि महंगाई बढ़ती जा रहे है, अर्च वहस्ता में महंगाई बढ़ गई, 100 की चीज आज 110 रुपे की बिक रही है, 10% महंगाई बढ़ गई, पर आप bank loan आज भी बहुत सस्ते rate पे दे रहे हो, लोग पैसा loan पे ले ले कर, ले ले कर खर्चा करेंगे, और जब बहुत ज़्यादा खर्चा करेंगे, जब बहुत ज़्यादा लोगों के हा quantity कम है, ठीक है न, कहते न, एक अनार 100 बिमार, एक तमाटर, 100 लोग खाने के लिए तयार है, अब एक कह रहा है कि मैं इसके लिए 100 रुपे किलो दूँगा, दूसरा गयरा 110 दूँगा, तीसरा गयरा 130 दूँगा, लास्ट परसन जो है, वो कह रहा है 250 रुपीज पर किलो धाइस होगा, 300 पर खरीदे, 300 पर खरीदे, क्योंकि पैसा तो असानी से मिल जा रहा है लोन पर, इससे क्या होगा, prices of commodities will rise up, it will shoot up, and it will cause inflation in the economy, ऐसा होगा के नहीं होगा, इसी लिए interest rate बढ़े रहते हैं, high रहते हैं, which actually negatively impacts the economy, महंगाई बहुत जादा रहती है, inflation ही आपका, economy क growth को खा जाती है, तो इसको कम करो, इसके लावा इन्होंने कहा, freely floating currency exchange rate, अच्छा एक बात बताओ, मैं एक country है, X, उसके साथ trade गर रहा हूँ, सब कुछ example से समझाऊँगा, बहुत असान बाश है मैं, मैं एक country है, X, उसके साथ trade गर रहा हूँ, मैंने X country को बोला, देख, मेरे एक रुपे की कीमत, तेरे 10X currency जितनी, तेरे को 10X currency देनी है, एक रुपे के बदले, और तू एक लाख का समान खरीद ले, और इसके बदले में, you will have to pay me 10 lakh X currency, अब मैं कल जाके बोल दू कि नहीं, नहीं, यह 10 छोड़ो, 20 करो, और देना पड़ेगा पैसा, 20 नहीं, 30 करो, 40 क हो, बाकी कंट्रीज हमेशा ट्रेड करेंगी, वो कहेंगी बिलकुल stability है, नहीं, इतनी instability है, और आप हमसे पैसा ही खटा करे जा रहे हो, there is no stability, बल्कि यह तो market linked होना चाहिए, market के demand and supply के साब से decide होना चाहिए, आज अगर 1 dollar 83 रुपीज का है, वो इसलिए है, क्योंकि market determined है, आज dollar की ज्यादा demand है, international currency और रुपे की उतनी ज्यादा नहीं है, इसलिए dollar ज्यादा बड़ा, ज्यादा powerful, ज्यादा strong देखने मिलता है, और रुपिया weak देखने मिलता है, एक डॉलर में 83 रुपीज आ जाते है, कभी सोचा है, एक डॉलर में एक रुपिया क्यों नहीं आत अपने आप चलने दो, इसको छोड़ दो, इसको छोड़ दो, let it be, let it go independently, ऐसा कहा गया Washington Consensus में, इंडिया ने भी ऐसा किया, शुरुआत में हमने नहीं धीरे धीरे जाकर, लर्म्स और अलग-अलग चीज़ें अभी आगे जाके ना, foreign exchange management की एक क्लास लूँगा, उस chapter में आपस में trade कर रहे हैं, A country, B के साथ trade कर रहा है, B country बहुत ज़्यादा tax लगा दे, A country से आने वाले समान के उपर, तो कितना नुखसान होगा A country के traders को, मैं जाकर A country में समान बेचना चाता हूँ, 1000 रोपे का बेचता था, वो कहरें नहीं जी उस पर 20% tax और दो, my product will become expensive, और फि देखते हैं economic growth को, तो हमें ये बात समझ भी जरूरी है, कि trade should be free and fair, इसी लिए एक international body है, WTO, World Trade Organization इसको बनाया गया है, दुनिया भर के अंदर free trade को बढ़ावा देने के लिए, Washington Consensus का ही, कही ना कहीं वो हिस्सा है, समझ पा रहे हैं, ये बातें book में नहीं लिखी हैं, ये आप जैसे 1000 बच्चों को पढ़ा कर, उनके माध्यम से आपको बता पा रहो, आगे चलते हैं, अब हम Washington Consensus की बात कर रहे थे, Washington Consensus दुनिया भर में अलग-अलग countries में, बाद में World Bank IMF जैसी institution ने spread किया, फैलाया, Washington Consensus के अंदर, अलग-अलग country, capitalism की सिद्धान पर आगे बढ़ दे रहा था, इसको West, इसको America, USA बढ़ावा दे रहा था, इसके साथ-साथ और क्या चेंजिस आए, लास्ट कुछ चेंजिस जो Washington Consensus से बने, FDI की Terms and Conditions रिलाक्स करने के लिए बोला, FDI का मतलब है Foreign Direct Investment, जब एक देश से, जैसे USA से, US की कोई कमपनी है, इंडिया में आके manufacturing plant हो रही है, जैसे अभी फिलाल सबसे famous example तो Tesla का ही दे सकता हूँ, Tesla Motors जो की Elon Musk की कमपनी है, वो इंडिया में आके अपनी factory खोलेगी, यही पर अपनी गाड़ियां manufacture करेगी, और यहाँ पर और आस परोस के देशों को ये गाड़ियां बेचेगी, sell करेगी, अब इतनी बात आप समझ लिए और बहुत ध्यान से समझेगा, कि पहली चीज तो, इंडिया जब global level पर दूसरे देशों को आने की permission देगा, तो उनका management भी हमारे पास आएगा, उनकी technology भी हमारे पास आएगी, और उससे हम काफी ठीजा सीख पाएंगे, तो आपस में ऐसे trade और investment का आदान चलता रहेगा, तो कोई भी देश तरक्की करेगा, पड़ अगर आपने restriction लगा रखी FDI के उपर, आप किसी और देश की investment आने ही नहीं दे रहे, देश कैसे तरक्की करेगा, इसलिए Washington Consensus में कहा जाता है, FDI की terms and conditions हलकी करो, असान बनाओ, trade investment आना, foreign direct investment आना, इंडिया ने भी सारी सरकारी उपक्रम, public sector undertaking, public companies, जैसे railway, जैसे ONGC, जैसे Indian Oil, HPCL, कई सारी companies है, जो भी company loss making है, या जो social welfare का काम properly करनी पा रही है, जैसे air India थी, air India loss महीं थी, सरकार ने का कोई नहीं इसको privatize करो, बेच दो, and loss जितना सहलिया सहलिया, आगे और loss नहीं सहना है, private sector शायर इसको ब कहा जाता है, that it is not the business of the government to be in business, कि सरकार का काम नहीं है, business करना, व्यापार करना, वो private sector के हाल पर छोड़ दो, आप बस private sector को facilitate करो, government का बस इतना role है, okay, now, developing countries के अंदर privatization की बात करिया, developing countries जैसे India में privatization काफी हुआ, हमारे पडोसी देशों में भी privatization काफी पड़े लेवल पर चल रहा है, चलिए, इसके आगे आपको इतना समझना होगा, कि अगर privatization को बढ़ावा देना है, if you want to promote privatization, तो सरकारी companies में से सरकार को अपना investment बाहर खीचना पड़ेगा, जिसे this investment कहते हैं, आगे जाकर economics में इसके बारे में भी हम पड़ेंगे, this investment को बढ़ावा दो, इंड देशों को IMF और World Bank जैसे अलग-अलग multilateral institutions, इसके अलावा government को regulation, government को control, अलग-अलग sector से निकालना होगा, मैंने क्या का, it is not the business of government to be in business, सरकारी अगर business में interfere करती रहेगी, तो business करेंगे कैसे, तो जो आपने गलत, unlawful, arbitrary, अपनी मर्जी से barriers बना रखे हैं, उसको रोको, उसको equal करो, इंडिया में आज अगर Tata Steel है, Jindal Steel है, तो Steel Authority of India Limited जैसी सरकारी कंपनी भी है, और आपस में ये compete करते हैं, इसलिए government regulation कम होना चाहिए, इसके अलावा लोगों को property rights दो, communist countries के अंदर, socialist countries के अंदर problem ये थी, कि property rights, property rights तो नहीं दिये जाते थे, property rights का मतलब है, कि ये जमी मेरी है, ये land मेरा है, अमेरिका के constitution में लिखा है, life, liberty and property is guaranteed to the citizens of America, United States of America, life, जीवन, liberty, स्वतंतरता, property की आजादी है, इंडिया में आपको अगर थोड़ा बहुत याद है, polity पढ़ा है, आपने, article 31 पढ़ा है, article 300A पढ़ा है, right to property एक ताइम पे हमारा constitutional right है, आज फिलाल एक इन पे fundamental right था, I repeat, right to property at one point used to be a fundamental right, किसी की भी जमीन छीनी जा सकती थी, government के द्वारा, judiciary के द्वारा, आज भी छीनी जा सकती है, western countries के अंदर property को protect किया जाता है, western countries के अंदर property को private right माला जाता है, अब चले जाओ तुम रशिया, चाइना, government can take away your property just like that, and say that it is our property, यह हमारी संपत्ती है, यह common society की संपत्ती है, इंडिया ने भी आजादी के बाद, जब land reforms किये, तो जिनके पास जो जमीन दार थे, जो बड़े-बड़े जमीन दारी सिस्टम के अंतर, जमीन हैं जिनको मिली थी, उनसे excess land लिया जा रहा था और गरीबों में बाता जा रहा था, तो socialist और communist countries में, आपको हमेशा देखने मिलता है that property rights can be taken by the government, पर western countries में, capitalist countries में, property right, सरकार के हाथ में ने जनता के private individuals के हाथ में है, और Washington consensus में भी यही बोला जाता है, कि private sector के हाथ में दे दो, उनको खुद competition करने दो, उनको खुद अपने business को चलाने दो, आने वा बन गया है, mixed economy का मतलब है, कि हमारे देश में private sector भी है, हमारे देश में government sector भी है, और दोनों मिलकर competition करते हैं, आने वाले time में government sector से अब ये private sector की तरफ बढ़ने वाला है, जो कि हमें दिखी रहे होता हुआ, जैसे ऐसे इंडिया में disinvestment हो रहा है, सरकारी companies के भी share market में आते जा रहे हैं, and it is not a bad thing, इसके कुछ positives होते हैं, negative होते हैं, जो आने वाले chapters में हम पढ़ेंगे, ये विनिवेश करना, disinvestment करना, कुछ बुरी चीज नहीं है, बट हम private sector की तरफ जाधा expand करते जा रहे हैं, क्यों? वाशिंग्टन consensus के principles के साब से, क्योंकि एक बारी 1991 में Indian economy पूरी liberty दे दो, पूरी आजादी दे दो, बिजनिस को अपने हाल पे छोड़ दो, सरकार को interference ना करे, कहीं न कहीं Adam Smith के concept से मिलता जोलता है, बट, अब देखो न, experts क्या कहते हैं, 2008 में अमेरिका में, वाशिंग्टन consensus तो अमेरिका फॉलो करता था न, वाशिंग्टन consensus तो अ से 15 साल पहले, जिसको हम सब प्राइम क्राइसिस कहते हैं, 2008 की बहुत बड़ा रिसेशन, बहुत बड़ी मंदी आई, Western Developed Economies के अंदर, वाशिंग्टन consensus कहां गया, रिसेशन आया, नौकरियां गई, गरीभी बड़ी, भुक्मरी बड़ी, बेरोजगारी बड़ी, unemployment, poverty became a common thing, now, economists are saying, rather than Washington Consensus, let's move towards state intervention, people started saying, that John Maynard Keynes was right, state intervention, सरकार का अस्तक्षेप होना चाहिए, सरकार खुद बिजनेस ना चला है, at least regulate करें, supervise करें, कि private sector तो कुछ गलत नहीं कर रहा ना, corruption तो नहीं हो रहा, public welfare हो रहा है, इंडिया में इसके लिए, we have RBI, जो banks के उपर देख रहे करता है, banking sector का supervision करता है, we have SEBI, Securities Exchange Board of India, housing companies के लिए, national housing bank है, agriculture and rural development के लिए, नबाड है, ऐसे ही, small industries, development, bank of India, MSME sector के लिए, अलग-अलग organizations चल रही है, जो मदद करती है, कि private sector ग्रो करें, बट state intervention, सरकार के, अस्तक्षे, regulation, supervision, मार्ग-दर्शन के दौरान, तो आपने positive तो बहुत देख लिए, Washington Consensus के एक negative भी बताया, कि 2008 के concept को खुद नहीं follow कर पाए, John Maynard Keynes ने कहा था, government कभी भी, business से पूरी तरह बाहर हो ही नहीं सकती है, उसके पीछे का एक बहुत बड़ा reason यह है, कि government को involved रहना पड़ता है business के अंदर, why? पहला reason है, कि private sector profit के लिए काम करता है, corporate greed के लिए काम करता है, क्रोनी capitalism हो सकता है, हो सकता है, शडियन रचा जाए, सरकार और private sector साथ मिलकर काम करे, जहाँ पर private sector सरकारी लोगों को रिश्वत दे, और government भी private sector में कुछी companies को preference दे, ऐसा हो सकता है ना, दूसरी बात बच्चे आपको जो समझनी चाहिए, वो यह है, कि global level पर देश तभी तरक्की कर पाए है, जब businesses को government के दौरा financial और legal support मिला है, सरकारों ने थोड़ा-थोड़ा support दिया है, pure capitalist तो आज कोई country नहीं बचा है, मैं तो कहूंगा, अमेरिका और UK जैसे देश भी नहीं बचे है, वहाँ पर भी private sector को मौके के पहर जब जरूरत पढ़ती है, मदद की गई है, जैसे 2008 के financial crisis के बाद, अमेरिका में बड़े-बड़े banks, Morgan Stanley और कई सारे banks में खतरा मन रहा है, एक bank तो बंद ही हो गया था, अमेरिका का बड़ा famous bank था, Lehman Brothers, क्या किया, सरकार ने बाकी banks को पैसा देना शुरू किया, जनता का tax का पैसा private company को बचाने के लिए दिया जा रहा था, एक concept आया TBTF, two big two fail, two big मतलब बहुत बड़ा, ये company बहुत बड़ी है, अगर ये fail हो गई, तो लागों लोगों की नौकरियां चली जाएंगे, बेरोजगारी होगी, देश के अंदर दंगे बढ़ जाएंगे, crimes हो के, government का role है to be an active supervisor, government का role है to regulate the economy, government का role है to look at the betterment of the economy, कि हमारी अर्चवस्ता को बहतर से बहतर किया जाए, हमारी अर्चवस्ता का ध्यान रखा जाए, ताकि अर्चवस्ता में किसी भी तरीके का, किसी भी तरीके का हमारी अर्चवस्ता में नुकसान ना हो, इसी लिए government का role है GM Keynes के साब से, John Maynard Keynes के साब से, कि government को market में involved होना पड़ेगा, government को economy में involved होना पड़ेगा, आफ इसी concept को Beijing consensus से जोड़ के देखो, एक idea दिया जौशुआ कूपर रेमो ने, यह भी economist और sociologist थे, यहिदोंने अलग-उलग concept दिये, देखो, चाइना ने 1980 के बाद economic rise करी डेंजिया पिंग नाम के चाइना के बहुत famous politician है जो जिस साल माउजिदॉंग की death हुई उसके बाद डेंजिया पिंग को मौका मिला मौकी चाइना के leadership की command समाल है इन्होंने चाइना के economic development को जहाँ पे non-market था चाइना मतलब चाइना के अंदर सरकार ही सब control करती थी market के हाथ में कुछ नहीं चोड़ा हुआ था दीरे-दीरे market led बन गया मतलब market के लिए open किया मतलब private companies को भी permission दी सरकार के मार्दर्शन में government and private companies basically तो यह false ही था क्योंकि सब कुछ सरकारी कर रही थी अब जैसे example देता हूँ चाइना में जैक मा नाम के एक व्यक्ति है अली बाबा नाम सुने है नहीं वह अली बाबा चालिस चोर की बात नहीं कर रहा हूँ अली बाबा इस ग्रूप अफ कंपनी लाइक अमजोन है फ्लिपकाट है यह वाली बाबा इन चाइना वरी फेमस कंपनी इन फैक चाइना में कई सारी कंपनीज प्रमोटेड बाइ धी गवर्मेंट यह अंडरस्टांड अली बाबा भी ऐसी यह गवर्मेंट ने उसे अक्वायर करने का बोला तो चाइना में यह पॉसिबल है क्योंकि एकॉनमिक डेवलप्मेंट हाला की प्राइवेट सेक्टर को बढ़ावा देते हुए दू उसके साथ साथ एकॉनमिक ग्रोथ और एकॉनमिक रिफॉर्म उन्हों ने किये जिससे अलग अलग तरीके से चाइनीज इन्वेस्टर्स को बेनिफिट मिला और चाइना आज जीडीपी की रेस में नंबर वन पे चल रहा है इंडिया नंबर टू पे यूएस को पचाल कर इ काम 10-15 साल पीछे रह गए वहना अब हम भी अच्छे लेवल पर आ गए हैं बट वी वर कॉइट लेट तो जॉश्वा कूपर रेमो जो 2004 में स्कॉंसेप को देखकर अपनी पूरी थियोरी प्रोपाउंड करते हैं उन्होंने कहा कि वाशिंग्टन कंसेंस का बिल्कुल क्योंकि व्यक्ति अमीर है और एक व्यक्ति गरीब है अब अमीरों से लेकर गरीबों में बाट दो डिस्ट्रिवूशन कर दो मिनिममम वेजिस दो कि काम का एक गंटे का काम का इतना पैसा तो मिलना चाहिए तो सब लोगों की लेवल ओफ इंकम काफी सिमिलर सी होने successful in pulling out people from the clutches of poverty बहुत तरक्की बहुत ज़्यादा तरक्की कर पाया गरीबी से बाहर खीच पाया अपने देश को और इसी वज़े से इस model ने दुनिया भर में बहुत ज़्यादा popularity हासिल करी रश्या ने भी कोशिश करी रश्या ने भी union में जब बाकी देशों को freedom मिल लगी they started dis associating अलग होने लगे बट गए चाइना एक देश था चाइना में iron hand से काम कराए जाता है कि काम तो करना पड़ेगा ना कुछ सुना जाएगा ना कुछ माना जाएगा ठीक है ना चाइना की अंदर इस तरीके से चाइना में one child policy थी ए मुझ पार्तियां 2010 के बाद जब मान लिया गया कि अमेरिका का मॉडल तो fail हो गया है इंट्रेस्ट बढ़ने लगा बाकी कंट्रीज का इस मॉडल में चाइनीज मॉडल में कि चाइनीज ग्रोथ को देखो कोई downturn कोई recession कुछ नहीं आ रहा तो अस्ता नीचे की और नहीं गि democracy है जहां पर सबकी बात सुननी जरूरी है जहां पर हर इंसान महत्वपून है देश के लिए तो हमारे देश में तो फैसे भी चाइनीज मॉडल्स आई नहीं सकते है चाइना के concept आई नहीं सकते है बट स्टिल एक balanced एक mixed structure ही सबसे perfect है क्या कहा जाता है कि एक balanced और एक जो mixed structure ह जो इंडिया फॉलो कर रहा है उसी में भी थोड़ा बहुत चेंज करते रहना जरूरी है ब्रश्चाचार को रोकने जरूरी है वरना इट विलीड टू डेथ ऑफ दमार्केट कि जैसे चाइना में कहा जाता है कि मार्केट सब गवर्मेंट के द्वारा कंट्रोल है जो सरकार कहेगी जो सरकार चाहेगी वही होगा यह चाइनीज मौडल और दुनिया में अलग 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 डेश स्टी स्टी मॉडल तरफ जbok अल्ne के लिए हं घ्स इस एस आर ब्रेक होके आज सिर्व रशिया रह गया है ये बात याद रखेगा तो एक्सपर्ट सा सेंग बी डबली कॉशिस आप पूरा तयार रहे हैं ये मॉडल के दुश परिणाम भी हो सकते हैं नेगेटिव इंपक्ट भी हो सकते हैं और जैसे ऐसे डॉनल्ड ट्रम्प क पैसा कमा पारे हैं वो अमेरिका की वज़े से ऐसा उन्होंने इंडिया के लिए भी कहा और कहा कि अब अमेरिका दूसरे देशों के साथ व्यापार धीरे-धीरे कम करेगा और डोमेस्टिक प्रोडक्शन पर फोकस करेगा मतलब चाइना में फैक्टरी इस पे जाकर काम नह बढ़ानी जरूरी है तो उस भागते गोडे को लगाम भारत सरकार या किसी देश की सरकार ही दे सकती है जो कि कही ना कहीं Beijing Consensus के concept से जुड़ा हुआ है हमारा last topic होगा आजका Santiago Consensus सांटियागो कौन से शहर, कौन से देश में आता है शहर मैं आपसे पूछ रहा हूँ विन विच कंट्री सांटियागो इस ये भी alternative है वाशिंटन कंसेंस का जिसका concept दिया जेम्स डी वॉल्फेंसन के द्वारा कौन थे ये ये वर्ल्ड बैंक के प्रेसिवेंट रह चुके है अब इन्होंने क्या कहा इन्होंने कहा कोई भी country एक alternative वाशिंटन कंसेंस का तो capitalism की तो बुराई करी होगी core idea, main idea इस model का ये था कि economics मैं society का angle भी देखो don't be very economical in nature मैं सिर्फ जैसे for example मेरे पास A, B और C है तीन लोग है A के पास 100 रुपे है B के पास 100 रुपे है C के पास 50 रुपे है A खरीद सकता है, afford कर सकता है अलग-अलग चीज़ है B खरीद कर सकता है C बहुत गरीब है विचारा afford नहीं कर पाएगा मैं सिर्फ economic aspect से देखूँगा तो मैं A और B को बेच सकता हूँ पर C का क्या उसके पास तो resources ही नहीं है उसके पास तो पैसा ही नहीं है उतना कि वो अपनी गरीबी मिटाने के लिए कुछ पैसा इंतिजाम करके necessary चीज़ें खरीद सके तो मेरी पहली priority होनी चाहिए A और B नहीं C अताकि मैं socio economic needs समझ सकूँ समाजिक आर्थिक जरूवते समझ सकूँ समाज की problem भी समझ सकूँ इसी लिए females के लिए अलग से हमने startup India stand up India scheme शुरू करी है stand up India में females है stand up India scheme के अंदर SCST OBC community के लोग है जो business करना चाहते हैं जिनको loan नहीं मिल पाता कोई बात नहीं सरकार दिलाएगी और किसी country में आप ये expect कर सकते हो इंडिया में ऐसा क्यों किया जा रहा है vulnerable sections की मदद करने के लिए डिक्की है हमारे पास दलित industries chamber of commerce ताकि दलित community के लोगों को तरक्की के रास्ते पिलाएड है और सिर्फ मैं schedule का schedule tribe and women के aspect में नहीं बता रहा हूँ हर तरीके से कि social economic development हर सरकार का परम करतवे होना चाहिए main goal होना चाहिए पहले के time पे राजे महराजे होते थे उनके पास जाके लोग अपील करते कि राजा इस साल अकाल पड़ा है राजा अपना पैसा अपनी तेजोरी से पैसा निकाल के दे देते थे कि तुम्हें कम से कम गरीबी का सामना तो ना करना पड़े सो social economic development model किसी भी country में उस country की जरूरतों के हिसाब से बहुत धगर जरूरी है है तो यह बीजिंग consensus जैसे ही पर यहाँ पर आप पूरी तरह society के welfare का सोच रहे हो यहाँ पर society takes the front seat and economy takes the back seat जैसे गाड़ी चलाने वाला driver होता है यहाँ पर driver आपका sociological perspective है और पीछे बैठा हुआ economic perspective कि पहले समाज का भला होगा साथ-साथ अर्चयस्था का भी भला करते जाएंगे society should benefit and economy will benefit Chinese model क्या था economy को benefit करवाओ society में benefit आ जाएगा US का model क्या था economy में benefit करवाओ society से सानू की we don't care, it doesn't bother us but Santiago consensus says that first social aspect should be promoted then we can think about anything else right तो यह proposal जो World Bank और उसके President में दिया दुनिया भर में अलग-अलग सरकारों को इसे बहुत motivation मिला बहुत inspiration मिला और उन्होंने भी अपनी policies में inclusion को बढ़ावा दिया इंडिया ने भी 11th and 12th 5-year plan में faster तेजी से बढ़ने वाली अर्थिवस्ता बनाने की बात करी sustainable and inclusive growth की बात करी इंडिया ने भी अपनी economy को में इस concept को promote किया और 2002 में इस concept को इंडिया ने adopt किया हमारी जो पंच वर्षिय योजना चलती थी ना 5-year plans उनका target था कि तेजी से तो तरक्की करेंगे करेंगे sustainable तरीके से भी आने वाली पीडियों के लिए भी आने वाली generations के लिए हमारे बच्चों के लिए भी और inclusive growth और लेकर आएंगे faster sustainable and inclusive growth इंडिया ने concept 2002 में adopt किया हमने अपने 5-year plans में 11th and 12th 5-year plans में भी डाला आने वाले टाइम में 5-year plans की class लोगा तब बताऊंगा और inclusive growth के concept को दुनिया भर में बढ़ावा दिया inclusive growth का मतलब है कि सिर्फ कुछ लोगों की तरक्की हो देश के अंदर जैसे Oxfam नाम की एक international institution की report है that 1% of Indians nearly have 40% of the resources 1% भारतियों के पास 40% संसादन है देश के इतना पैसा है गरीबों का क्या 6000 करोड के लोग घर बना के बैठे हैं उनके सामने 6000 जुगियां है उनका क्या उनकी तरक्की के लिए उनकी ग्रोथ के लिए inclusive ग्रोथ के concept को बढ़ावा देना है ग्रोथ शुड नॉट अनली भी in numerical numbers इट शुड बी distributed जिसे economic development कहते हैं हम ही हमें एक लेक्चर पढ़ेंगे economic growth और economic development का फर्क क्या होता है तब वहाँ पर शांटियागो consensus मैं एक बड़ फिर से repeat कर दूँगा चलो national income आखिरकार होती क्या है आपके साथ एक बहुत simple discussion कर रहा हूँ national income economics में पढ़ते क्यों है मेरे को एक बात बता दो आपको बुखार नापना है आप क्या यूज करते हो thermometer यूज करते हो आपको for example height नापनी है तो आप एक tape यूज करते हो उसमें भी meter, centimeter, kilometer, inch अलग-अलग तरीके से आप लंबाई को नापते हो वजन नापना है wing machine यूज करते हो मतब हर चीज को नापने के लिए आपके पास कोई ना कोई instrument है ना दो चीजों की दरूवत है पहले तो instrument नापने के लिए instrument चाहिए दूसरी बात नापने के लिए एक standard unit चाहिए ठीक है जी जैसे for example इंडिया में जो चीज किलोग्राम में देखी जाती है वही इंडिया के बाहर pound में parameter है बट कुछ parameter दुनिया में common होने चाहिए national income को नापने के लिए तो देश की income जब आपको पता करनी है और क्यों पता करनी है दो परपस से पहला परपस है कि आप से अगर मैं पूछू कि इंडिया की पाकिस्तान की यूएस की और चाइना की किसकी अर्थवस्ता बड़ी है तो आप क्या जवाब दोगे आप कोगे मुझे नहीं पता अगर आपको पता करना है तो आपको कोई method या कोई instrument follow करना होगा वो instrument होता है आपका national income एक तरीका है अच्छा इंडिया पाकिस्तान यूएस चाइना की अगर national income या किसी भी देश की national income दूसरे देश के मुकाबले compare करनी है तो आपके पास national income नाम का concept है जिसके थूँ कर सकते हो एक और बात मैं ये कह दूँ कि इंडिया की 2011 के अंदर GDP कितनी थी और आज 2022-23 के अंदर GDP कितनी है दोनों के बीच का comparison करना है तो आपको क्या चाहिए आपको यही national income का concept चाहिए जहां पर national income वो instrument है वो method है वो प्रक्रिया है जिसके माध्यम से आप एक देश की income बता सकते हो ऐसा क्या देखा जाता है national income में जिससे हमें पता चल पाता है कि एक देश के अंदर एक साल के अंदर कितने value के goods and services produce किये गए है ऐसा क्या देखा जाता है यहाँ पर आप GDP देख सकते हो आप GNP देख सकते हो आप NDP देख सकते हो आप NNP देख सकते हो आप मैंसे कितने ऐसे बच्चे हैं जिन्होंने पहले टॉपिक पढ़ रखा है और आप मैंसे कितने ऐसे बच्चे हैं जो UPSC की तयारी कर रहे हैं जरूर कमेंट बॉक्स में UPSC लिखे बताना ताकि मैं आपको clarity से एक एक चीज समझातो रहा हूँ मैं जान सकूँ मेरी audience कौन है कौन देख रहे हैं actually इस session को तो मुद्दे की बात जो समझने किया वो यही है कि देश के national income को आप अलग-अलग तरीके से express कर सकते हैं जैसे आप temperature को Celsius और Fahrenheit दोनों में express कर सकते हो आप लंबाई को मीटर, सेंटिमीटर, मिलिमीटर, किलोमीटर इन में express कर सकते हो वजन को पाउंड में, किलोग्राम में, आउंस में express कर सकते हो कुइंटल में express कर सकते हो वैसे ही व्यदेश की जो national income है उसको GDP GNP, NDP, NNP में express कर सकते हो आप बस यह देख रहे हो की एक व्यक्ति है जिनका नाम है अमबानी जी अमबानी जी साल में कितना पैसा कमाते हैं कैसे पता करोगे, आप यह देखोगे कि अमबानी जी की जो कमपनिया है जो उनके ownership वाली कमपनिया है वो साल भर में कितने goods प्रेडियूस करती है या कितनी services produce करती है goods का मतलब है Reliance का तो petrol भी आता है petrol diesel, petroleum products refine करते है Reliance के कितने सारे product आते है Reliance तो अपना smartphone भी निकाल रहा है और Reliance कई सारी services भी provide करता है services जैसे doctor, जैसे lawyer, जैसे architect ये जो service provide कर रहे हैं जैसे teacher, call center executives, IT professionals ये services provide कर रहे हैं तो goods को बेच कर, services को provide करके जो पैसा earn किया गया है अमबानी जी के द्वारा हम कहेंगे ये उनकी income है ये उनकी income है अब सिर्व एक व्यक्ति का न देखकर पूरे देश का देखें, पूरी country का देखें कि इंडिया में 140 करोड इंडियन्स हैं उनके द्वारा कितने goods प्रेड्यूस किये गए और बेचे गए कितनी services प्रेड्यूस की गई और provide की गई और बदले में कितना पैसा earn किया गया, कमाया गया वो आपके देश की national income मानी जाती है अब यही चीज मैं अलग-अलग तरीके से आपके लिए classify कर सकता हूँ सबसे पहला तरीका, example से समझेगा पहला एक देश है, इंडिया का example ले रहा हूँ यह इंडिया का map है, यहाँ पे एक व्यक्ति है जिनका नाम है रमेश और दूसरे व्यक्ति है जिनका नाम है Steve रमेश एक Indian citizen है, Steve एक USA के citizen है दोनों इंडिया में नौकरी कर रहे हैं एक ही company में, एक ही पगार कमा रहे हैं 50,000 रुपीज पर मन्त ठीक है जी, एक ही salary है दोनों की और इतना असान आपको मैं example के माध्यम से concept समझा दूँगा आप कहो गे वाउ और बाद में वो एक यूरेका moment आएगा और एक व्यक्ति है जिनका नाम है मलिंगा एक है व्यक्ति जिनका नाम है मलिंगा, you can like resonate with that name या जैवर्द ने कुछ भी कहलो मैं तो example के लिए समझा रहा हूँ चार लोग हो गए, first person को मैं नाम देता हूँ ए, रमेश को मैंने ए बोला स्टीव को मैंने B बोला सुरेश को मैंने C बोला और मलिंगा को मैंने D बोला ये चार अलग-अलग लोग हो गए देश की GDP GDP का मतलब है Cross Gross का मतलब है Total D का मतलब है domestic Domestic का मतलब है India के अंदर और P का मतलब है Product India के अंदर भारत की सरजमी पर कितने रुपे का समान प्रेड्यूस किया है कितने रुपे की सर्विस प्रोवाइड की जा रही है वो आपका GDP में देखी जाते है G gross मतलब total D मतलब domestic मतलब इंडिया में product मतलब कितना पैसा कमाए गया goods को बेच कर services को प्रोवाइड करके जब भी हम GDP की बात करते हैं हिंडी में इसे सकल घरेलू उतपात कहते हैं हिंदी में इसे सकल घरेलू उतपात कहते हैं और जब भी मैं GDP बोलता हूँ जो definition है यह है कि final goods and service एक बात बताओ भूख लगती है तो कच्चा आटा कितने लोग खाते हैं प्लीस चल्मी, नो, आ, I'm not raising my hand, it is just that ये रास खुल नहीं जाना चाहिए था, right, well, we don't eat कच्चा आठा, we don't eat कच्चा मक्खन, we don't eat butter, raw butter, did you, do you take a spoonful of it and eat, you eat biscuit, you eat bread, don't you, आपको भूक लगती है, ब्रेट खा लेते हो, रोटी बना लेते हो, अब बिस्केट खा लेते हो, कच्च लिया, no, never, sir, नहीं, ये राज-राज ही रहें दो, sir, हम नहीं बताएंगे, तो final goods and services, final क्यों बोला मैंने, क्योंकि अब एक बात समझो, एक बार मैंने आटा calculate कर लिया देश की GDP में, फिर उसी आटे से जो bread बनी है, या जो biscuit बनाए गए है, वो भी मैंने count कर लिया, तो क्या double counting हो रही है के नहीं हो रही है, एक ही चीज को मैंने दो बार count कर लिया, मैं कह रहा हूँ कि आपके देश में production कितना हुआ है, production, final production मतलब, final production, final nature के, जो बीच में raw material यूज हुए है, जो बीच में intermediate level पे चीज़ें यूज हुई है, उनकी तो बात ही नहीं कर रहा, मैं final goods and service की बात कर रहा हूँ, final and not intermediate, अच्छे एक example एक और देता हूँ, example की बर्चार होने वाली है, so don't worry, it's going to be really simple for you, do you compute the value of car, or do you compute the value of steering wheel, seat, tyre, metal, etc, क्या count करोगे, कि एक गाड़ी में 2 लाग का metal लगा, एक लाग का rubber लगा, एक लाग का electronic system लगा, और एक लाग miscellaneous expense, और total 5 लाग की गाड़ी 10 लाग में बेच दी, तो पहले मैं ये 5 लाग अगर count करूँ, फिर बाद मैं 10 लाग count करूँ, तो मैंने तो देश की GDP में 15 लाग count कर लिया, और जबकि production सिर्फ 10 लाग का हो रह है, गाड़ी जो बनी है, उसको count करना चाहिए ना, उसमें जो raw material लगे है, वो तो गाड़ी की cost में already included है, isn't it, पहले से ही जुड़े हुए है, तो मैं अलग से 2, 3, 4 बार क्यों count करूँ, इसलिए raw material की intermediate goods की value, देश की national income में नहीं जुड़ती, क्योंकि final goods की value ही जुड़ जा हुआ है, वस्तू और सेवाओं का उनकी value को national income में जोड़ो, उनकी value को GDP में जोड़ो, gross domestic product में, तब जाकर पता चलेगा किसी देश की national income कितनी है, वरना double counting हो जाएगी, जिसको economics में कहा जाता है, the problem of double counting, इसी लिए national income में सिर्व एक बार count की जाती है, वो भी final goods की value, एक और example पल देता हूँ, आप एक restaurant में खाना खाने गए, उसमें पनीर 50 रुपे का है, 8, 10 रुपे का मसाला, total मिलाकर 100 रुपी कॉस्ट आती है, और वो पनीर टिक्का बनाके आपको 500 रुपे का बेचा जा रहा है, national income में आप पहले 100 रुपी काउंट करोगे, फिट 250 काउंट करोग वो जो 500 रुपे का पनी टिक का आपने consume किया, उसके production में जो चीजा लगी है, उनकी value का दाम उसमें as it is जुड़ा हुआ है, मतब चीजों का price जुड़ा है, उसके उपर जो seller है उसने अपना profit जोड़ा है, और ultimately seller उसे एक final price पर बेच रहा है, इसलिए GDP में final value of goods and services are counted, अच् या सिर्फ कुछ समय पहले, some time before, एक अपरेल 2022 से, 22 का example ले रहों जान मूझके, तो आप समझेगा क्यों, 31 मार्च 2023 के बीच का, एक अपरेल 2022 से 31 मार्च 2023 के बीच का, जितना actually total goods and services प्रेडियूस हुआ है, वही में compute करो, देखो GDP जो है, वो हमेशा financial year के concept के इसाप्शन निक कितने amount के goods and services produce हुए है, उसको हम record कर सकें, compare कर सकें, पिछले सालों के मुकाबले, और compare कर सकें, दूसरे देशों के मुकाबले, जिसे कहा जाता है, inter comparison, दूसरे देशों से जो comparison होता है, उसे कहा जाता है, inter comparison, अंतर, inter comparison, और दूसरा होता है, intra comparison, खुद से ही, अलग-अलग सा सालों से अगर आप compare करते हो तो 2018 में कितना था 19 में कितना था 20 में कितना था ठीक है ना तो देश की अगर आपको progress पता करनी है कितनी हुई है तरक्की कितनी हुए जैसे एक example औहर देता हूँ जब मैं छोटा था तो मेरे पापा मेरे को दिवार के side कर खड़ा करके मेरी height ऐसे नापते थे pen रखकर कि जब मैं for example 12 साल का था तो पांच फूट दो इंच था जब मैं 13 साल का हुआ तो पांच चार हो गया फिर ऐसे 14 के अंदर पांच छे पांच साथ प सब्सक्राइब कर रहा हूँ तो वही तो मेरे को GDP की actual information दे पाएगा अगर economy के sense में बात करोगे इस एक्जांपल को economy के sense में देखोगे तो progress नापनी तरक्की कितनी हो यह नापनी बहुत जरूरी होती है कि actually आपका देश तरक्की कर रहा है और नहीं कर रहा है और उसके लिए best अगर कोई indicator है तो national income है नाशनल इंकम में GDP के concept को यूज किया जाता है जिस concept का इजात 1934 के अंदर साइमन कुजनेट्स अमेरिका के यह एक बड़े फेमस economist थे mathematician थे expert थे साइमन कुजनेट्स इन्हों ने यह concept दिया 1934 में जिनके दोरह इन्हों ने calculate करनी कोश्च करी एक देश की इंकम कि कितना एक देश पैसा कमाता है जिसको GDP, GNP, NDP, NNP जैसे concepts में break कर दिया जिसमें GDP का definition आप यह आपको मैंने बताया है अगे चलें यह आपका macro economics के तहट दिखा जाता है अगर आपने हमारी previous दो classes नहीं देखी है तो एक request रहीगी प्लीज जाके देख लीजेगा अच्छा एक और चीज है मैं मेरा जो यह initiative चल रहा है इंडिया नॉमिक सीरीज का इसको support प्लीज करिएगा session को like भी करते हुए मैंने आपको micro और macro economics का फरक बता है तब मैं अगर एक individual के लेवर पर cost देखूँ मैं एक individual का behavior analyze करूं economic behavior के कोई इंसान 10,000 का phone ना खरीद के डेड़ लाग का phone खरीद रहा है क्यों क्योंकि उसकी एक fashionable value है apple के iPhone खरीद रहा है तो उसका behavior क्या है वो कितने में मेरा सामान खरीद में तयार हो जाएगा यह micro analysis है यह micro economics के तहट आता है पर मैं जब देश की पूरे देश की income कितनी हुई है साल भर में उसको calculate कर रहा हूँ so that is considered to be national income जो की macro economics का एक concept है जिसका नाम है national income राष्टिय आए चलिए अब इसको समझे जरा पहली चीज तो national income जब हम बात कर रहे है वो macro economics का concept है यह question आएगा तो अब आप पांसर कर पाएंगे that it is most important concept of national income अभी इसमें मैंने आपको चार केस लेकर बताए थे कि एक व्यक्ति इंडियन है एक व्यक्ति फॉरिनर है जो इंडिया में काम कर रहा है एक व्यक्ति इंडियन है जो की इंडिया से बाहर जाकर काम कर रहा है पर वो है इंडियन पास्पोर् ओशनाइट इंडिया के अंदर इंडिया की घ्रीज डीप में अशर्क घरील उत्त त में ऐक्चुली क्या शामिल होगा पहले शक्स की उंकम झोंच इन्डिया ने उनकी इंकम या दूसरे शक्स की इंपव जो कि फॉचरिनर है उनकी इंकम सुरेश की इंपम जो इंडिया स पर वो इंडिया से बाहर काम कर रहा है शीलंका के अंदर और चौथा एक फॉरिनर है जिसका इंडिया से कोई रिष्टा नहीं उसकी इंकम तो देश की नाशनल इंकम में नहीं जुड़ेगी अब आपसे जवाब पूछ रहा हूं what will be the answer a only a plus b a plus b plus c और a plus b plus c plus d जरा सोचो और बताओ और इसके बाद फिर मैं आपको इसका आंसर देता हूँ बताओ बताओ सोचो लेट में हावा सिप आप वाटर और यू थिंक भाया इसका आंसर होगा सब्सक्राइद कर रहा है कि देश की national income काउंट कर रही हो देश में रहने वाला तो एक रमेश है जो इंडिया का citizen है इंडिया में पैसा कमाता है इंडिया में रखता है लग्र आप ए सोच wet गलत हो बी, रमेश और स्टीव, स्टीव भले एक foreigner है पर इंडिया में पैसा कमाता है चाहें इंडिया के बाहर पैसा भेज देता हो, पर पैसा कहा कमा रहा है हमारे देश में कमा रहा है उसकी income भी, स्टीव की income भी हमारे देश की national income में जुडेगी as per GDP, GDP में D का मतलब क्या था, domestic, इंडिया में produce होना चाहिए, gross मतलब total total output इंडिया में कितना produce हो रहा है, कुल उत्पादन भारत में कितना हो रहा है gross domestic product के माध्यम से, concept के माध्यम से हमें पता चलता है के domestic इंडिया के level पर production कितना और है, चाहिए वो कोई Indian करे, चाहिए वो कोई foreigner करे पर सर, यह C वाला व्यक्ति, जो शीलंका रहता है, पैसा वहां कमाता है, इंडिया भीजता है, तो उसकी income, देश की income में क्यों नहीं जुडेगी because it is not earned on our domestic territory, हमारी जमीन पर, हमारे देश में पैसा कमाये गया हो, चाहिए भारतिय कमाये, चाहिए कोई foreigner कमाये, वो देश की national income का part माना जाता है, is it clear, yes or no, please comment box, come on, quickly, be active, be energetic, gross domestic product में, total income, जो इंडिया में produce हुई है, GDP में, total income, जो इंडिया में produce हुई है, चाहिए कोई इंडियन करे, चाहिए कोई इंडियन करे, चाहिए कोई foreigner करे, अरे करता है तो करने दो, income देश की ही है, वह क्योंकि इंडिया की domestic territory में produce हुआ है, सर एक बात बताओ, ये जो domestic territory आप बता रहे हो, क्या इंडिया की जो embassy है, जो US, UK, अलग-अलग देशों में है, क्या वो Indian territory मानी जाएगी, हाँ जी, इंडिया की जो US में embassy है, consulate है, वो इंडिया की जमीन मानी जाती है, अरे भले ही अमेरिका में है, इंडिया की जमीन मानी जाती है, और दिल्ली में जो US की embassy है, जो France की embassy है, वो, वो US और France की territory मानी जाएगी, क्यों, क्योंकि उस देश को represent कर रहा है वो area, हमने कुछ अपने देश में आधे एक एकड़ की जमीन दे दी और ये बोला कि ये foreign, सुनिया ज़रा ध्यान से, ये foreign country, ये विदेशी जमीन है, क्यों, क्योंकि आपके देश में आपने दूसरे किसी देश को embassy का right दिया है, ambassador रखने का right दिया है, तो GDP के अंदर, इंडिया के अंदर, इंडियन ने कोई पैसा कमाया, इंडिया के अंदर foreigner ने कोई पैसा कमाया, चाए घर बापस भेज दिया हो, पर वो count हमारे देश की GDP में होगा, ये बात याद रखिएगा, this is the concept of GDP, national income का नापने का पहला method था GDP, आपकी definition क्या थी, total market value of goods and services, which are final, produced within India, during one particular financial year, within our geographical boundary, regardless of nationality, जैसे for example, कोई खिलोने बनाने की company, जो इंडिया में खिलोने बनाती है, किसी Chinese company के बिहाफ पर, कि एक Chinese company है, उसका नाम माल लिजे, हूशी यूँ, हमने रख दिया नाम, हूशी, मैंने बनाई ये company, Chinese company, और वो इंडिया में produce कर रही है, तो पैसा इंडिया की income में जुड़ेगा, yes, अगर कोई Indian company, मैं या से कोई company चाइना ले जाओ, और बोल दूँ के चाइना में जाके खिलोने बनाओ, तो वो किसकी देश की GDP में आएगा, इंडिया है चाइना की, चाइना की, क्योंकि ये देखा जाता है कि कौन सी सर जमी पर, कौन सी जमीन पर production हुआ है तो, इसके आग domestic product, जिसका मतलब है, इंडिया की territory, Indian territory, दूसरा concept में बता रहा हूँ आपको, national product, जिसमें इंडिया का resident होना जरूरी है, ना कि आपकी territory, जिसका मतलब है, आप भारत के नागरिक हो, चाहे इंडिया में रह रहे हो, चाहे foreign country में रह रहे हो, आपने जो भी production किया है, वो आपके देश की, gross national product में आएगा, gross मतलब total, national मतलब किसी भारतिया ने production किया हो, चाहे इंडिया में किया हो, चाहे लास वेगस में किया हो, चाहे पैरिस में किया हो, चाहे सिडनी में किया हो, चाहे रशिया में किया हो, कहीं पे भी कोई goods produce करके पैसा कमाया, कहीं पे भी कोई services produce करके पैसा कमाया कहीं पे भी पैसा कमाया कौन से देश की national income का पार्ट माना जाएगा एस पर GNP में इंडिया ने produce किया है इंडिया में बाहर वो देश के gross national product में आएगा अभी भी समझ नहीं आया एक और example देता हूं और बहुत शांदार example है इसको समझ जाओगे देख A. रमेश था एक इंडियन नागरिक जो इंडिया में production करता है B. स्टीव था एक विदेशी नागरिक एक foreigner जो कि इंडिया में आता है पैसे कमाते है और अपने घरवालों को US में पैसे भेज देता है C. मैंने बताया था सुरेश ये एक ऐसा व्यक्ति है जो कि इंडिया में आ रहे है इंडिया में पैसे कमा रहे है इंडियन है इंडिया के बाहर जाके पैसे कमा रहे है और इंडिया में पैसा भीज रहे है और D है foreigner जिसको इंडिया से कोई रिष्टा नहीं है उसकी कोई income इंडिया में नहीं आएगी ऐसे केस में GDP में किसकी इंकम आएगी और GNP मे कि सोचो सोचो कि सोचो सोचो एवालुएट करो एक बारी थिंक अबाउट इट टैन सेकंड्स का टाइम दे रहा हूँ कि सुनो ध्यान से GDP के अंदर आएगा A प्लस B GNP के अंदर आएगा GNP का http क्या था फॉर्मूला कोई इनडियन चाहे इंडिया में कमाएए चाहे बाहर कमाएए ठीक है न तो मैं अगर बोल दू कि A रमेश ये है भारतिया और C सुरेश ये है भारतिया A प्लस C हो जाएगा GNP तो क्या ये गलत है, of course not, no it's not wrong, it's 100% correct, ठीक है न, ये बात ध्यान रखेगा, भई doubt वाउट है, last में पूछ लेना, थोड़ा discipline maintain करो, doubts last में ले लूँगा, रखो ज़रा doubt अपने पास, telegram link दे दिया है, वहाँ पे आगे पूछ लेना, wait कर लो, थोड़ी ज़र, GDP में क्या बोल A plus B, रमेश and Steve की income, क्योंकि इंडिया की territory important थी, GNP में क्या बोला, रमेश and सुरेश, क्योंकि इंडियन ने पैसा कमाया, चाए इंडिया में कमाया, चाए कहीं भी कमाया, वो GNP का part है, अगर ये मैं बोलू, तो ये बिल्कुल गलत नहीं है, it's 100% completely true, completely correct, अब ये concept समझाने का logic ये था, point ये था, कि GNP के बारे में clarity आपको मिले, अच्छा, एक और चीज, मैं इसी concept को समझाने के लिए, अगर GDP का formula यूज करना चाहता हूं, कि GNP equals to GDP plus or minus what, एक और formula है, NFIFA, बहुत असान है, पहली बात तो NFIFA की full form समझ लेते हैं, net factor income from abroad, मेरे को एक बात बताओ, कोई भी business शुरू करने के लिए क्या चाहिए, चार चीज़ें चाहिए, can you name them, किसी भी business को शुरू करने के लिए, कोई भी economic activity करने के लिए, चार चीज़ें चाहिए, सर पैसा, क्या पैसा को मैं capital बोल सकता हूँ, पूंजी, हिंदी मैं इसे क्या मैं पूंजी बोल सकता हूँ, बोल लीजिये, सर वरकर्स, वरकर को मैं क्या labor या श्रमिक बोल सकता हूँ, सर बोल लीजिये, मैं अगर बोलू, कि land, जमीन, ये possible है, जमीन चाहिए होती है, बिल्कुल सर, हर office खोलने के लिए चाहिए, physical asset है, पैसा किसी के पास है, जरूरी थोड़ना है, वो बिजनिस में successful होगा, labor workers कोई भी रख सकता है, जरूरी थोड़ना है, वो बिजनिस में successful होंगे, जमीन किसी के पास भी हो सकती है, जरूरी थोड़ना है, वो बिजनिस कर रहे होंगा, उसमें successful होंगे, इन तीनों को जोड़ कर एक बिजनिस एक्टिविटी की रहाती है वो जोडने वाला व्यक्ति कौन है उसे हम कहते हैं entrepreneur entrepreneur हिंदी मैं बोलू तो उद्यम शील व्यक्ति उद्यमी उद्यमी उद्यम शीलता उद्यम शीलता बिजनिस करने की अंदर से inherent इच्छा और बिजनिस करने पर तुम पूछोगे इसमें मेरा क्या फाइदा what is my benefit in it will you ask this or not well your फाइदा is the profit which you are going to earn आप जो लाब कमाओगे यह व्यापारिक गतिविदी करके the profit which you are going to earn by doing this economic activity is your profit और यह चार factors of production माने जाते हैं और इन चार factors of production के माध्यम से किसी भी देश में economic activity होती है अब एक बात समझो कि मेरे पास एक जमीन है दिल्ली के अंदर मेरे पास वहाँ पर एक office है अपना office कोला हुए मैंने जिसमें 100 workers काम करते हैं उस office को खोलने के लिए एक करोड रुपे लगा है अब यह सब अगर मैं कर रहा हूं तो इसके बदले कुछ profit कमाऊंगा ना कि इसी लिए यह factor of production कहे जाते हैं क्या कहे जाते हैं factors of production हिंदी में बोले तो उत्पादन के कारक factors of production इन्हें कहा जाता है land, labor, capital, entrepreneurship यह चार चीज़ें आपके factors of production की category में आते हैं अच्छा जमीन अगर आप rent पे देते हो मदब किराय पे देते हो तो rent कमाते हो you earn rent, yes or no, you do earn, right, land देकर, labor देकर मतलब आप अपना समय कहीं पर job पर लगा रहे हो तो बदले में आपको क्या मिलती है, salary, you get salary or not, labor को salary मिलती है, land किसी को देते हो तो rent मिलता है पूंजी, पैसा किसी को देते हो, capital किसी को देते हो, तो ब्याज मिलता है, interest मिलता है, मिलता है के नहीं मिलता and entrepreneurship के बदले में profit मिलता है, तो यह जो red color में मैंने लिखा है interest, salary, rent, profit, यह चारों factor income कहीं जाती है factors of production से कमाई गई income, factor income कहीं जाती है प्लीज रिमेंबर दाट, factors of production से कमाई गई income factor income कहीं जाती है, चार factors of production है, उत्पादन के कारक है जिनके बिना कोई business नहीं हो सकता, capital, labor, land and entrepreneurship उनसे चार income मिलती है, interest, salary, rent, profit अब यह आपको पढ़ाया क्यों जा रहा है, क्योंकि मैं net factor income from abroad बता रहा था इसके लिए factor income क्या होती है, वो बतानी जरूरत थी अब एक और example लीजिए कि जब आप factor income देख रहे हैं इस तरीके से एक और example लीजिए, let me show you कि अगर US में मेरी कोई जमीन पड़ी है और मैंने वो किराए पे दी हुई है, तो मेरे पास इंडिया में rent आ रहे है मैंने US में एक बरसन को 2 करोड डॉलर दी है, बहुत पैसे है तो बदले में क्या आ रहा है, interest आ रहे है मैंने business शुरू किया है US के अंदर, मेरे को वहां से profit आ रहा है या मैं किसी US की company के लिए काम कर रहा हूँ बदले में मुझे, उसके बदले में क्या मिल रहा है, salary मिल गई है I am getting salary in exchange, salary in return जब ये चार चीज़े मेरे को मिल रही है, तो क्यों मिल रही है क्योंकि मैंने चार factors of production own किये हूँ है, मैं मालिक हूँ अच्छा, मैंने इंडिया के बाहर factors of production own किये हूँ ऐसा भी तो हो सकता है, बाहर के लोगों ने इंडिया में factors of production own किये हो कि मान लिजे, US का एक आदमी है, जिसका नाम है Nick Jonas उसने इंडिया में आकर बरेली के अंदर एक जमीन खरीद ली और उसे किराय पे दे दिया, और उससे वो किराया कमा रहा है हो सकता है उन्होंने Nick Jonas ने इंडिया में किसी बॉलिवोड celebrity को पैसा उधार पे दिया कि बाहुबली के डिरेक्टर को पैसा दे दिया कि एक और बाहुबली 3 बना दो, एक और picture बना दो बदले में उन्हें इंट्रेस्ट कमाने का मौका मिल रहा है हो सकता है कि उन्होंने इंडिया के अंदर ही, भारत के अंदर ही कोई business शुरू किया हो, वहां से उन्हें profit आ रहा है या हो सकता है Nick Jonas आके इंडिया में किसी picture में काम कर रहे हैं, प्रियंका चोपड़ा के साथ और उनको पैसा कमाने का मौका, इंडिया के बाहर से, एक इंडिया के बाहर से कोई समान बेच कर पैसा कमा रहा था सुनिये दर ध्यान से, एक इंडिया के बाहर से कुछ पैसा कमा रहा था, और बाहर से कोई व्यक्ति इंडिया से पैसा कमा रहा है अब मुद्दे की बात क्या है? मुद्दे की बात ये है कि जब ऐसा कुछ किया जा रहा है तो मनी मूव हो रहा है दो देशों के बीच में Some money is coming into India and some money is going out of India कोई एक foreigner है वो इंडिया से पैसा कमा रहा है तो इंडिया से पैसा ये लो बाहर गया और मैंने foreign में पैसा लगा है तो बाहर से पैसा मैं ले आया देखा क्या हुआ इंडिया से पैसा बाहर गया बाहर से पैसा ले आया This is a sick dance move, you know It's a sick dance move Just joking Just to entertain you, that's all What I'm trying to tell you In this way Some money we are bringing from outside Indians बाहर से कमा रहे है कुछ पैसा इंडिया से बाहर की लोग कमा रहे है इसका difference निकालो कि बाहर से actually कितना पैसा आया इंडिया में कि मान लो 100 रुपे बाहर से आ रहे है Indians को और 50 रुपे इंडिया से बाहर जा रहे है What is the difference? It is 50 बस वही GDP में अड़ करना है काम खत्म You still did not understand I will give you another example I will not stop Till you have understood GNP Equals to GDP Plus NFIF यही लिखा था मैंने वही कहानी रमेश स्टीव सुरेश और एक फॉरिनर वही कहानी रमेश ने इंडिया में पैसा कमाया A Plus सुरेश ने इंडिया में जो पैसा भेजा C यह आप GNP कह सकते हो एक और तरीका है निकालने का A रमेश ने जो इंडिया में पैसा कमाया Plus NFIF बताने के लिए पहले GDP बता दो GDP क्या हुआ A प्लस B क्योंकि इंडिया में GDP का मतलब भूल तो नहीं गए इंडिया में जो प्रोडक्शन हुआ है चाहे रमेश करे चाहे स्टीव करे चाहे इंडियन करे चाहे फॉरिनर करे यह हो गया GDP कॉम्पोनेंट Plus Plus NFIF NFIF में क्या हैगा जो पैसा इंडियन्स ने बाहर से कमाया है foreign territory में और जो इंडिया से foreigners कमा के बाहर ले गए उसका difference अब स्टीव एक विदेशी था उसने इंडिया से पैसा कमाया और इंडिया के बाहर ले गया तो यह add थोड़ी ना हो गए तो minus होगा दूसरी बात सुरेश शीलंका काम करता था वहाँ उसने पैसा कमाया और इंडिया भेजा यह add होगा तो c minus b हो गया net factor income from prod जो बाहर से पैसा आया सुरेश से पैसा आया c और जो इंडिया से बाहर पैसा गया स्टीव का पैसा गया b a plus b plus c minus b यह minus b और plus b काट दो a plus c ही रह गया और यह वही बात आ गई hence derived कि gdp equals to what इंडिया में कोई भी production करें चाहे इंडिया नों चाहे foreigner हो और gnp equals to what कि इंडिया का कोई व्यक्ति produce करें और इंडिया के बाहर कोई व्यक्ति प्रेडियूस कर रहा है और इंडिया में पैसा भेज रहे है तो उसका total इंडिया की gnp में आते है any income earned by an Indian in India or an Indian in a foreign territory कोई भी भारती ने भारत में या विदेश में पैसा कमाया है इंडिया में भेजा वो इंडिया की gnp का पार्ट होगा NFIFE क्या था factor income from abroad जो बाहर से इंडिया आ रही है और net factor income from abroad में दो चीज़े माइनस होती है factor income from abroad factor income to abroad factor income from abroad minus factor income to abroad to abroad यह माइनस करोगे तो net factor income from abroad आएगा net factor income from abroad आएगा factor income from abroad मतलब इंडिया ने इंडिया ने माफ कीज़ेगा बाहर से जो पैसा कमाकर इंडिया में भेजा नेट और factor income to abroad में foreigner ने इंडिया से पैसा कमाके foreign में भेजा यह note down करना है note down भी कर सकते हो and notes में तो यह written आपको मिली चाहेगा एक बार इसे चाहो तो note down करो इन दोनों का difference आता है net factor income from abroad इन दोनों का difference आता है net factor income from abroad is it clear tell me yes or no clear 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 ठीक है ना good yes good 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 चलो तो अब आपको GDP और GNP पता चल गया अच्छे एक बात बताओ मेरे पास सामने power bank की दिख रहा है मेरे को this power bank I purchased for 2200 रुपीज एक साल हो गया 2200 रुपे का खरीदा था आज कोई मुझे 2200 रुपे देने के लिए तयार है इस power bank के लिए I purchased it one year back for 2200 रुपीज आज भी मेरे को 2200 रुपे दोगे कोई कोई है इतना दिलदार इतना होनहार somebody who is willing to pay me this much nobody will be I am telling you कोई नहीं लेगा क्यों क्योंकि यह चीज पुरानी हो गई है और electronics और automobiles जैसे ऐसे पुराने होते हैं गाडियां और electronics उनकी value कम होती जाती है क्यों क्योंकि उसमें wear and tear होता है क्योंकि उसमें value diminished होती है क्योंकि उसमें repair and maintenance का खर्चा लगता है उसमें कई सारे reasons की वड़े से value दीरे-दीरे कम होती जाती है जिसे अगर मैं एक शब्द मैं बोलना चाहूं तो मैं क्या बोलूँगा हिंदी मैं बोलूँगा मैं मूल या हास English मैं बोलूँगा मैं depreciation क्या कोई 2200 रुपे की चीज़ थी आज उसका rate 1500 आ गया market में 74 रुपे कहां गए depreciation लग गया उसकी value उतनी कम हो गई है क्योंकि दीरे-दीरे value पुरा कम होती जाती है अच्छा सोने के दाम gold के prices अगर बढ़ते हैं तो उसे क्या कहते हैं उसे कहते हैं appreciation gold के prices अगर बढ़ते हैं तो उन्हें क्या कहते हैं appreciation और दाम कम होते हैं electronics के automobiles के चीज़ों के तो उसे क्या कहते हैं depreciation appreciation depreciation ये दोनों का concept है चीज इसी बात है अब मुद्दे की बात क्या है मुद्दे की बात यही है कि appreciation और depreciation का फर्क आपको समझाया depreciation में value of asset reduces किसी machine की value reduce होती है किसी electronic की value reduce होती है अच्छा, देश के production में goods को produce करने में factory में machine लगती है या नहीं लगती आप जो अपने घर पे आटा खाते हो किसी चक्की में पिस्ता होगा आप जो पानी की bottle आपके पास है plastic की bottle है, वो भी किसी machine से बनी होंगी, आपके पास जो mobile devices है, वो भी किसी machine से बने होंगे, तो अगर आपने मालो एक लाख करोड के हमारे देश के अंदर electronics बना के बेच दिये तो उनको बनाने में जो machine में खर्चा आया है जो उनकी value diminish होई है जो उसमें wear and tear और repair और maintenance हुआ है क्या वो आपकी कमाई है या वो पैसा आपने गवा दिया है खो दिया है, वो पैसा आपने खो दिया है, वो value उतनी कम हो गई है, वो value उतनी diminish हो हो गई है और क्योंकि वो value उतनी diminish हो गई है तो वो देश की national income में नहीं जुड़ सकती वो आपकी आए नहीं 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 आई आपने 20 रुपे खर्च कर 100 रुपे कमाए आपका net profit 80 होगा आप 100 रुपे अपना profit नहीं कह सकते because you spent 20 rupees to earn that 100 rupees that's why you say that your net income is 80 rupees क्या बोला आपने net income I had a chips packet somewhere lying around here only that chips का packet था चलो एक छोटा सा packet देख रहा है this is a small नमकीन packet let me read out what is written here इसका net weight है 200 grams और packet का weight है 350 grams मतलब 300 gram का पूरा packet का वजन है जिसमें 1500 gram की तो हवा भरी होई है 1500 gram का तो plastic है 200 gram का ही असली नमकीन असली chips है इसके अंदर तो जो total weight था वो हो गया आपका gross weight gross weight और जो actual नमकीन का weight है वो क्या हुआ आपका net weight net weight net weight gross weight is total weight net weight is actual weight 300 gram gross weight था 1500 gram हवा का प्लास्टिक का weight निकाल दो 200 gram ही बचा उतना आपका अपका एक्शली नमकीन का weight है ऐसे income में gross income दिखाती है देश की total income gross production gross product कितना देश में total production हुआ है वो दिखाता है और net product net product वो दिखाता है कि country के अंदर actually मैं कितना total income है after taking away depreciation जिसको अगर मैं एक और तरीके से बोलना चाहूँ GDP मैंसे मैं अगर depreciation minus कर दूँ के देश में मालो एक लाक करोड रुपे का GDP कमाया गया है जिसमें से 10,000 करोड रुपे तो machines का खर्चा हो गया repair maintenance का खर्चा हो गया actually में 90,000 करोड कमाये गया तो यह गलत नहीं होगा this will be correct क्योंकि GDP मैंसे जब depreciation minus करते हो तो आपके पास आता है NDP NDP का मतलब है net domestic product NDP का मतलब है net domestic product net domestic product NDP का मतलब है समझे जब depreciation minus करते हैं जब gross में से आपने depreciation minus किया तो आगया net अच्छा इसका उल्टा करना चाहूं यह depreciation मैं इधर ले रहा हूं तो जब net में depreciation add करते हैं तो आजाता है gross यह बात भी सही है mathematical formula है कोई इसमें rocket science नहीं है बहुत simple mathematical formula है जी gross minus depreciation equal to net net plus depreciation equal to gross और national income में जब आप GDP में depreciation minus करते हैं तो NDP आता है जी NDP में depreciation minus करते हैं तो NNP आता है net national product और सबसे जाधा शुद्ध सबसे जाधा अच्छा सबसे जाधा pure form of national income NNP कहा चाता है यह आपको मैंने GDP बताया GDP क्या होता है final value of all goods and services produced in India by an Indian or by a foreigner यह GDP का formula था जी एन पी का formula था उसका ulta इसी GDP में से मैं और depreation minus कर दूँगा इसी GDP में से मैं अगर depreation हटा दूँगा minus कर दूँगा minus depreciation तो क्या जाएगा NDP और इसनी गनीन पी में से depreciation minus कर दूँगा तो क्या जाएगा NNP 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 के फुल फॉर्म Net National Product Net National Product Net National Product Net National Product त्यार है Net National Product अब सबसे पहला सवाल हमारे इद मन में कि सर कल हमने National Income में GDP, GNP, NDP, NNP पढ़ा था एक बर revise करा दो फिर आगे बढ़ते हैं मैंने आपको बताया था GDP क्या है GDP is Gross Domestic Product Gross का मतलब है टोटल Domestic मतलब इंडिया के अंदर Product का मतलब है उत्पादन कितना हुआ समान बेच कर सर्विस प्रोवाइड करके देश ने कितना पैसा कमाया है मतलब 140 करोड की हमारे देश की जनता उन्होंने कितना पैसा कमाया एक साल में यह अगर आपको पता लगाना है GDP में बस एक important चीज होती है चाहे कोई Indian कमाये चाहे कोई foreigner कमाये बट कमाया Indian Territory पर गया है Indian Domestic Territory पर अब वो Indian Territory, Indian Embassy भी हो सकती है जो इंडिया के बाहर है आपने देखा कही सारे oil rigs होती है तेल निकाले जाते है कही सारे oil के rigs लगे होते है पानी के बीच में जैसे मुंबई के पास आपने मुंबई हाई का नाम सुना होगा नई सुना गूगल कर ले ना मुंबई हाई वहाँ पर तेल निकाला जाता है वो भी इंडिया की territory में आता है, एक exclusive economic zone का concept आप जोगरफी में पढ़ते हैं, कि यह भारत जो है ना, उसके आसपास के 200 nautical mile तक का area, मील सुनाओगा, मील, किलोमीटर, मीटर, यह measurement unit होता है ना, समुधर के अंदर nautical mile term use किया जाता है, ठीक है, 200 nautical mile तक इंडिया का exclusive economic zone होता है, जो Indian territory मानी जाती है, तो Indian territory में चाहे कोई Indian, चाहे कोई foreigner, goods बेचे, services provide करे और वो भी final nature की, तो वो क्या होता है, वो कहा जाता है, हमारे देश की GDP, जो की एक financial year, एक April से लेकर, 31 March तक कमाया गया है पैसा, 1st April से 31 March तक, हम क्यों पता लगाते हैं, अरे, अपने देश की GDP, दूसरे देशों से compare करोगे, इंडिया की GDP बढ़ी है, पाकिस्तान की GDP बढ़ी है, अपने देश की GDP, अपने पिछले साल, previous years के data के साथ compare करोगे, कि आप पिछले सालों के मुकाबले क्या, अब जाकर हमारे देश की GDP बढ़ी है, कि नहीं बढ़ी, ये सारी जानकारी है, आप इंडियन होने चाहिए, चाहे आप इंडियन, इंडिया में रह रहे हो, इंडियन मतलब भारतिया पास्पोर्ट होना चाहिए आपके पास, चाहे इंडिया में रह रहे हो, चाहे फॉरिन कंट्री में हो, तो कुछ लोग होते हैं इंडिया के बाहर नौकरी करने जाते ह और क्योंकि वो इंडियन है दूसरे देशों में बस जाकर रह रहे हैं जो भी पैसा कमाएंगे और इंडिया भेजेंगे वो सब इंडिया की GNP में शामिल होगा फुल फॉर्म क्या है ग्रॉस नाशनल प्रोड़क्ट फरक क्या है ग्रॉस डॉमेस्टिक एंड ग्रॉस नाशनल में वहाँ पर डॉमेस्टिक प्रोड़क्ट में इंडिया की टेरिटरी देखी जाती थी नाशनल प्रोड़क्ट में कौन इंडियन है यह देखा जाता है यहा मैंने जो भी फॉर्मूला बताया है GDP और GNP का जो मेथड बताया है उसी मैंसे ना आप depreciation माइनस कर लो अब आप depreciation का होगे depreciation का मतलब क्या है चलो एक सवाल मैं आपसे पूछता हूँ आप एक business कर रहे हो कमाया उससे आपने एक लाख रुपे एक लाख रुपे कमाने के लिए आपने पचीस हजार रुपे खर्च दिये आपका actual profit कितना है और डिड्यू एक्चली अर्न वन लाख रुपीज और डिड्यू अर्न सेविंटी फाइफ थाउजन ओनली कितना कमाया आपने बताये कितना कमाया पिचतर हजार या एक लाख अरे एक लाख थोड़ी ना कमाया खर्चा भी तो हुआ है उसे कमाने में तो सेविंटी फाइफ थाउजन रुपीज ये आपका actual income है मैं क्या बोल सकता हूं इसे net income जब आएसे ही हमारे देश में लाखों क्रोड रुपे साल में कमाया जाती हैं उनको कमाने के लिए machine's यूज करी जा री है machine's बूडी होती जा रही है उनमे वेररden maintenance पर खर्चाएगा अरे कोई भी डिवाइस है electronic डिवाइस है machine है पुरानी होती जाती है तो value कम हो जाती है आपके पास जो laptop है 5 साल पहले लिया मानलो 50,000 का क्या आज भी 50,000 का होगा आज कम हो गई होगी ना value mobile phone है क्या आज भी उसे आप बेच सकते हो जितने का आपने लिया या गाड़ी जितने की आपने लिये क्या उसी price पर आज भी उसे sell कर सकते हो of course not इसलिए GDP मतलब total income which we have earned उसमें से depreciation हटाते हो ताकि पता चल सके कि actually income कितनी होई है वो है NDP net domestic product एक और बात बतातो दूद्ध पी है दूद्ध के उपर मलाई जम जाती है अगर मैं दूद और उसकी मलाई जो glass में जमी होई है उसको बोलू तो वो gross है total और मलाई निकाल लो सिर्फ दूद दूद रह जाए तो वो हो गया net आपने कुछ चान लिया ना कुछ अलग कर दिया ना इसी तरीके से GDP मतलब total depreciation हटा दिया तो net domestic product अच्छा इसके अलावा अब देखो NNP क्या होता है NNP आप GNP से derive करते हो उसमें से depreciation minus करके GNP अभी निकालना सिखा है था GNP का मतलब जो भी Indian पैसा कमा रहा है चाहे इंडिया में चाहे इंडिया के बाहर एक financial year के अंदर final value of goods से final value of goods and services से इंडिया में या इंडिया के बाहर कोई foreigner इंडिया के बाहर foreign में कोई Indian रहता है मतलब जैसे for example भारत में इंडिया में I'll just give you an example ये इंडिया है इंडिया में एक व्यक्ति रहता है उसका नामें रमेश शीलंका में एक इंडियन रहता है उसका नामें सुरेश पर वो पैसा कमा के इंडिया भेज रहा है अपनी फैमिली के पास इन दोनों की इंकम 1 and 2 देश की GNP में शामिल होगी इसमें से डेप्रिसेशन हटा दो जो मशीन यूज की गई जो वेरंटेर का खर्चा हुआ उसको हटा दो आपके पास आजाएगा एन एन पी और एक और बात बताई थी अगर आपको याद हो के जीडिपी का मतलब है जो भी पैसा एक इंडियन ने इंडिया में कमाया या एक फॉरिनर ने इंडिया में कमाया चाहे वापस कहीं भी भेजाओ चाहे वो ऑस्टेलियन हो चाहे वो अमेरिकन हो चाहे वो फ्रेंच हो चाहे वो कनेडियन हो वो इंडिया में आया उसने यहां से पैसा कमाया इंडिया की सर जमी पर कमाया गया आर टेरिटरी व वाज यूस्ट के मानलो दिल्ली में एक मुंबाइल की शॉप है वो चला रहे हैं वहां से पैसा कमा लिया या उनका कोई फार्मा उससे पैसा कमा लिया या जॉब करते हैं उससे पैसा कमा लिया फॉरिनर होगा इंडिया में रहता होगा और यहां पैसा कमा के इंडिया से बा पैंडिया इंडिया में पैसा कमा रहे है वो GnP में शामिल होता है तिक है यह बात समझ आ गई कि इसके इलावा NDP में, वही सब है, इंडिया, इंडिया में पैसा कमारे है, एक foreigner इंडिया में पैसा कमारे है, minus depreciation, बस depreciation अटा देना है, बाकि सब सेम है, मतलब टेकनीकली GDP में से depreciation अटा दिया, बाकि सब सेम है, एंड लास्ली एन एन पी एक इंडियन इंडिया से पैसा कमा रहा है एक इंडियन फॉरिंड कंट्री से पैसा कमा रहा है माइनस डेप्रिसियेशन क्या हुआ जी एन एन पी हो गया यह फॉर्मूला नोट डाउन कर ले न सब मैं थोड़ा साइड भी अट जाता हूँ स्क्रीन पूरी टेक ओवर नहीं कर लेता अब एक क्वेशन पूछूँ आप से मेरे को जी डी पी से एन एन पी में जाना है तो जी डी पी में मैं क्या प्लस करूँगा और क्या माइनस करूँगा एक टर्म मैंने आपको बताए था Net Factor Income from Abroad पिछली क्लास में Net Factor Income from Abroad कुछ नहीं है बहुत सिंपल है कि जो foreigners इंडिया में काम कर रहे हैं और इंडिया से पैसा कमा के बाहर ले जाते हैं और जो Indians फॉरिन में काम कर रहे हैं बाहर से पैसा कमा के इंडिया में लाते हैं उनकी income के बीच का difference जो आ रही है और जो जा रही है मतलब बाहर से जो पैसा इंडिया में आ रहा है और इंडिया से जो पैसा बाहर में जा रहा है उसके बीच का difference net factor income from abroad कहा जाता है क्या कहा जाता है? repeat with me net factor income from abroad शुद्ध कारक आये जो विदेश से आ रही है यह आपका net factor income from abroad है तो यहाँ पे plus में क्या डालू, minus में क्या डालू, ताकि मेरे पास GDP से NNPI अरे बहुत simple है, जो डर गया, वो prelims नहीं clear कर पाएगा, तो don't worry, don't be afraid, GDP में क्या जोड़ू, net factor income from abroad जोड़ देता हूँ, जल्दी से, जिससे मेरे पास GNP आ जाएगा, GNP आ गया, आया के नहीं आया, minus करो, depreciation, क्या आया, NNPI आया, सरी तो mathematically समझा आ गया, NNP में क्या plus करो, और क्या minus करो, ताकि GDP आ जाया, यह बताओ, यह trick है थोड़ी, I just interpolated, interpolation पते है क्या होता है, यहाँ पर मैंने बस interpolation कर दिया, क्या होगा इसका, और बहुत simple है, बहुत जादा simple है, उसका उल्टा कर दो न, GDP में NFIFE जोड रहे थे, depreciation minus कर रहे थे, तब आ रहा था NNP, अब इसको depreciation को यहाँ ले जाओ, equals to GDP, इतनी mathematics, सबने school level पर पढ़ी है, जिसको समद नहीं आया, एक बार recording, revise करके देखना, NNP में depreciation जोड़ दो, और net factor income from abroad, minus कर दो, ठीक है नहीं, यह आपका method हो गया, NNP निकालने का, अब question कराएं, numerical कराते हैं, आएगा नहीं, prelims में, just for clarity purpose, 100 करोड भारतिय, इंडिया में, 1000 करोड रुपे कमाते हैं, 100 करोड इंडिया में, 1000 करोड कमाते हैं, एक करोड foreigner, इंडिया में, 50 करोड रुपीज कमाते हैं, third, 10 करोड इंडिया के बाहर जाकर, 100 करोड कमाते हैं, मुझे यह बताओ, GDP कितना है, GNP कितना है, NDP कितना है, NNP कितना है, एक-एक करके, I am giving time to all of you, जो लोग recording भी देख रहे हैं, pause करना, और solve करो, फिर आगे skip करके देख सकते हो, it's very important for conceptual clarity, exam में numerical शायद ना पूछा जाए, या शायद पूछा भी जाए, example देता हूँ, EPFO exam में nobody was expecting की accounts के numerical आएंगे, पूछ लिया उन्होंने, तो कोई भरोसा नहीं है कि economics में भी कल जाके UPSC numerical डाल दे, और तुम confused हो जाओ, let's be prepared ना, जब चीज मिल रही है आपको तो फायदा लोग का, and one more thing guys, एक request कर लू, आप सब लोग ना session देख रहे हो, मैं चाहता हूँ, आप जैसे ना लाखो लोग ये session देख है, क्योंकि ये free initiative म चला रहो हर इंसान को फायदा हो, तो उसके लिए please session लाइक कर देना, जिससे ना ज़्यादा लोग देख पाएंगे, जब लाइक बढ़ते हैं, तो वीडियो ज्यादा लोगों तक पहुंचते हैं, YouTube का algo है क्या करें, ठीक है न, आगे चले, GDP, what is it, क्या होगा, अरे इंडि में foreigner ने जो पैसा कमाया, 100 करोड इंडियन्स ने 1000 करोड कमाया था, 1000 करोड प्लस एक करोड foreigner ने जो 50 करोड कमाया है, 50 CR, GDP done, कितना, 1050 करोड निकल आया, GDP is done, we have found out what is GDP, ठीक है न, थोड़ा आगे चलते हैं, अब इसमें आपको GNP खोजना है, GNP कैसे खोजोगे, इंडिया में, इंडियन ने जो पैसा कमाया, और इंडियन ने foreign में जो पैसा कमाया, अब मैं सीधा उठाके 1000 प्लस 100 भी कर सकता हूँ, ये और ये, 1 और 3 को उठाके सीधा एड कर सकता हूँ, मुझे पता चल जाएगा, 1100 करोड रुपय आ एक और तरीका है, GDP के अंदर, net factor income from abroad जोड़ दो, एक और तरीका है, क्या होगा, GDP कितना है था, ये उपर लिखा है, जूम करके दिखाओ, किसी को बायचान दिखना रहो, 1050 रुपीज, oh my god, I just changed the screen, here it is, 1050 करोड रुपीज, this is GDP, this is what we have found out, ठीक है न, अब चलो, वापस लग, now, GNP का मैंने बताया formula, GNP equals to GDP plus NFIFA, net factor income from abroad, अब GDP क्या था, 1050 करोड रुपे, उसमें क्या एड़क करना है, net factor income from abroad, और net factor income from abroad में क्या बताये था, क्या बताये था, जो पैसा बाहर से इंडिया आ रहा है, माइनस, जो पैसा इंडिया से बाहर जा रहा है, बाहर से कितना रहा है, third point देखो, 10 करोड भारतिया भाहर काम कर रहे है, 100 करोड कमा के यहां भेजते हैं, 100 करोड कमा के भेज रहे हैं, एक करोड फॉरिनर इंडिया से 50 करोड कमा के ले जाते हैं, they are giving it to their family, like, any country does that, every country does that, any country can do it, हर देश में ऐसा होता है, हम नहीं जाते, Saudi Arabia, Dubai, Australia, Canada, वहां से पैसा कमा के remittance, send करते हैं, इसको प्रेशन कहा जाते हैं इंदी में, और it is called remittance, now let's come back, कितना पैसा भाहर से आ रहे हैं, 100 करोड आ रहे हैं, कितना जा रहे हैं भाहर, 50 करोड जा रहे हैं, निकाल लो, net factor income from abroad, 100 minus 50, net income है न, कि बाहर से कितना आ रहा है, minus इंडिया से कितना बाहर जा रहा है, तो कितना आया, 100 plus, 100 minus 50, ये हो गया, 50 करोड, 1050 और 50 को अगर जोड़ोगे, तो मेरा calculator तो 1100 करोड ही बताता है, जो उपर आ रहा था, so these are two methods to find out, ठीक है न, these are the two methods to find out, अच्छा, एक और चीज, अभी मैंने GDP बता दिया, 1050 करोड था, मैंने GNP बता दिया, 1100 करोड है, अब मैं आपको बोलू, कि Indian economy में total depreciation, जो ministry of corporate affairs, अब आप पूछोगे, सरकार को कैसे पता चलेगा, depreciation कितना हो रहा है, देखो जब भी tax return फाइल करते हो न, तो सब कुछ बताना पड़ता है कि कितना profit कमाया, कितने की investment करी, कित departments को यह जानकारी रहती है, उनके पास जानकारी है, वो mathematically compute कर लेते हैं, फिर ministry of statistics and program implementation भी देखो, कितने सारे मंत्राले जुड़े हुए है, three different type of ministries are there, so they provide data, government data का use करती है, and उस data के basis पर, depreciation बता देती है, मान लेते हैं, 70 CR is the depreciation, अब NDP और NNP कितना है, जरा यह बता दीचिये, please बता दीचिये, humble request, 70 CR is the depreciation, how much is the NDP, how much is the NNP, very simple, very simple, सोनो जरा ध्यान से, GDP मैं से depreciation माइनस किया, 70 CR का, कितना आया, 980 CR, इस मैं से 70 CR माइनस किया, कितना आया, 1030 CR, 980 is the NDP, 1030 is the NNP, simple, isn't it, I told you, economics might seem difficult, but इसको easy बनाया जा सकता है, मैं इस series खा नाम मैंने जब सोचा था, तो इंडिया नॉमिक्स रखा था, पर मुझे लग रहा है इसको rename करना पड़ेगा, easy nomics करना पड़ेगा, because it is so easy, if you are still not able to understand, एक बार recording, revise कर लेना, अल्राइट, moving ahead, अब estimation कैसे होता है, national income का, इस पर आते हैं, जो हमारा एक बिल्कुल fresh topic है, हम तीन methodology यूज करते हैं, to estimate national income, तीन methods हैं, तरीके हैं, national income खोजने के, और इन तीन तरीकों से देश की national income निकाली जाती है, कौन से कौन से हैं, एक है आपका पहुत famous income method, income method, income method इसे कहते हैं, दूसरा है आपका expenditure method, और तीसरा है आपका product method, income method, expenditure method, and product method, आप देखो, इतनी easy मैं कर रहा हूँ ये topic आपके लिए, एक example देता हूँ, कि एक परिवार है, शर्मा जी का परिवार, शर्मा जी की income है 25,000 रुपीस, मिस्टर शर्मा की income है, मिस्टर शर्मा की income है 35,000 रुपीस, फीमेल की बढ़ा देते हैं ना, नारी सशक्तिगरन, मेल से कम क्यूं रखें, बढ़ा देते हैं, उनके पास rent आता है, 10,000 रुपे, उनका एक प्लॉट पड़ा हुआ है, उसका rent आता है, और उनके पास interest आता है अलग-अलग sources से 5,000 रुपीस, ब्याज कमाते हैं, इतना महीने का, ठीक है न, ये क्या आपको मैंने बताया है, मैंने बताया है, उनके income sources, इतना वो महीने का कमा रहे हैं, कितना हु बड़ा screen से अपने आपको अलग करता हूँ, ताकि आप लोगों को दिख सके, अब खर्चे देखो, expenditure, तीन बच्चे, तीनों की फीस मिलाके, 20,000 रुपे, स्कूल की फीस में चला जाता है, transportation cost 5,000 रुपीज है, transportation cost, 30,000 सब का खाना, पीना, 30,000 food, 30,000 food, 15,000 rent, and 2,000, 2,000 clothes, कपड़े वगेरा, कपड़े पहनते हैं, उसका खर्चा, और 3,000 रुपे जो भी और भी छोटे मोटे, miscellaneous expenditure है, जो भी छोटा मोटा miscellaneous expenditure है, ये परिवार है, शर्मा परिवार, उनकी आपको income देखने मिल रही है, और expenditure देखने मिल रहे हैं, अब देखो, जितना कमाईंगे, उतना ही खर्चेंगे, अजियूम कर रहे हैं, कि there is no debt, कोई उधार नहीं ले रहे हैं, मैंने क्या बोला, जितना कमाईंगे, उतना ही तो खर्चेंगे, अब मुझे इनकी income पता करनी है, पहला तरीका क्या है, कि income पता कर लूँ, अलग-अलग sources से क्या है, जो कि हमने पता कर ली है, इस column में, दूसरा तरीका मैं इनके expenditure पता कर लूँ, कि कितना पैसा खर्चे हैं, और ये सोचते हुए, कि इनकी कोई saving नहीं हो रही है, कोई बचत नहीं हो रही है, और there is no debt, कोई उधार नहीं है इनके सर पर, अगर मुझे ये दो चीज़ें पता हैं, तो मैं ये बता सकता हूँ न, साल भर में कितना पैसा या महिने भर में कितना पैसा कमाया, बता सकता हूँ के नहीं बता सकता, सामने दिख रहा है, टोटल करो कितना आ रहा है, 20,000 प्लस 5,000 is 25, 30,000 add कर दो 55, 15,000 add कर दो 70, और ये 2 और 3,000 और add कर दो, तो 75,000, इतना उन्होंने कमाया, एक assumption ये है, कि there is no debt and there is no savings, इतना पैसा कमाया और इतना पैसा खर्च दिया, तो मेरे को अगर उनकी income estimate करनी थी, तो मैं directly income देख सकता था, या मैं उनका खर्चा देखूं, या मैं एक और चीज़ कर सकता हूँ, सुनो ज़रा ध्यान से, मैं देख सकता हूँ कि उन्होंने total production कितना किया है, total production कितना किया है, मतलब कितना output कमाया, कितना input लगा के, नहीं आयना बात समझ, output, input, अच्छा भूक लग रही है किसी को, I am asking you, भूक लग रही है, मेरे को भी लग रही है, इस class खतम होने के बाद, I will be ordering a paneer tikka, from a nearby restaurant, अब मैं जब restaurant के owner को order दे रहा हूँँगा, कि भईया एक plate, paneer tikka कर दो, तो मैं थोड़ा friendly terms में उनसे पूछूँगा, कि आप paneer tikka बनाते हो, इसकी cost कितनी आती है आपको, वो कहते हैं, देखो 200 रुपे plate है, 250 रुपीज पर plate, बट ये paneer tikka बनाने में 50 रुपीज का paneer यूज होता है, 15 रुपे के मसाले, 15 रुपे gas वगेरा, और 10 रुपीज हमारे जो कुक है उसकी salary, अगर आप मिला लेंगे तो, 50 प्लस 30 प्लस 10, how much? 80, 90, 90 रुपीज का हमें पढ़ता है, इसमें 30 रुपीज delivery charge आड़ कर लो, 120 रुपीज का हमें पढ़ता है total, हमारी input cost है 120 रुपीज, लागत है, और हम बेचते हैं ऐसे 250 रुपीज का, तो इस पूरी activity में, as a restaurant owner, मुझे value addition, value addition, हिंदी वाले बच्चों सुनो ध्यान से, मूल्य सनवर्धन उत्पादन की प्रक्रिया में, value addition, मुझे 130 रुपीज का मिला है, मूल्य सनवर्धन 130 रुपे का मिला है, I earned 130 रुपीज, this the restaurant owner will tell me, तो क्या मैं कह सकता हूँ, यह उसकी income है, क्या मैं कह सकता हूँ, इंडिया में ऐसे कितने सारे restaurant owners होंगे, ऐसे कितने सारे factories होंगे, call center होंगे, कितने सारे offices होंगे, करोड़ों लोग, 140 करोड की जनसंग क्या है जी, मैं सब का output minus input, मतलब valuation निकाल दू, value addition sorry, value addition निकाल दू, value addition का मतलब क्या है, output minus input, मैं इतने लोगों का पूरे देश भर में, sigma, यह sigma sign पता है सबको, यह sigma, you all know this, it means total, मैं पूरे देश में total output minus input अगर निकाल दू तो, तो देश की, GDP पता चलेगी की नहीं चलेगी, मैं total देश में कितना value addition हुआ है, total value addition कितना है, वो बताऊंगा तो GDP पता चल जाएगी, आचा, शुरुआत में ही बताया था, total शब्द को, एक और word के तोर पे लिख सकते हैं, which is gross, तो gross value addition कितना आया, which is GDP only, बस method अलग है, GDP आप income method से, expenditure method से, production, जिसको value addition method भी कहते हैं, उससे निकाल सकते हो, अगर ऐसे मैंने किया, तो मुझे देश की GDP पता चलेगी, यह तो एक धाबा था, एक restaurant था, ऐसे करोडो restaurants होंगे, कितनी factories होंगी, कितनी दुकाने होंगे, कितने service sector के offices होंगे, सब का total कर दो, कहीं पर एक रुपिया भी कमाया जा रहा है, तो कितना value addition हो रहा है, यह total कर दो, तो पता चल जाएगा, देश की national income कितनी है, तीन method, simple से, समझ आ गए, कौन से है, national income estimate करने के, अब इनको थोड़ा elaborate कर दू, जैसे हमारी NCRTs में लिखा है, सबसे पहले elaboration में मैं बता रहा हूँ आपको, that is, first thing, सुनो जान से, income method, income method में क्या किया था, हमने परिवार की, अलग-अलग income को add किया था, अब यहाँ पे देश की बात हो रही है, country की ब income, country में हमारे देश की लोग अलग-अलग तरीके की income कमाते हैं, कौन सी-कौन सी income हो सकती है, आपके मम्मी, पापा, भाई, बहन, चाचा, चाची, ना, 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 नी, दा, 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 दी, किस तरीके का पैसा कमाते हैं, कुछ को salary मिलती होगी, कुछ हो सकता है, daily wages पे काम करते है, कुछ हो सकता है कि pension का पैसा कमा रहे है, सरकारी offices में मिलती है ना pension, कुछ किराया राप्त कर रहे है, rent, कुछ को profit मिल रहे है, किसी ने किताब लिखी है, उस पर royalty मिल रही है, और publisher royalty देता है, अगर book लिख दो तो, कोई interest कमा रहे है, है ना, कोई companyों से, जैसे मैंने Reliance में invest कर दिया, तो एक तो Reliance के मालिक, अम्बानी जी कमाएंगे, और मैं investor हूँ, तो मुझे भी मिलेगा पैसा, और हो सकते है कोई tuition ले रहे है, कोई वकील है, कोई doctor है, कोई chartered accountant है, कोई मेरी तरह teacher है, अलग-अलग type के लोग हो सकते है, किसी ने किसी को loan पर दिया है पैसा, कमा compensation to employees, compensation मतलब मुआफजा, employees मतलब क्रमिक, जो आपके workers हैं, उनको जो आप पैसा देते हो, जो पैसा आपसे कमा रहे हैं, salary, pension, wages, वो सब यहाँ पर आएगा, whatever income the employees are earning, pension, provident, fund, dearness allowance, जो भी है, नौकरी करने वाले लोग यहाँ गए, सर, जो नौकरी नहीं कर रहे हैं, सर, जो self-employed है, जो खुद का business चला रहे हैं, ठीक है न, आजकल तो बहुत सारे लोग चल रहे हैं, बी-कॉम, पानी-पूरी वाला, चाय वाला, बी-े चाय वाला, ठीक है न, बर्गर वाला, आजकल तो बहुत है, मीम भी बहुत बनते हैं इन पर, तो mixed income, self-employed individuals, जो खुद का business कर रहे हैं, कोई property dealing कर रहे हैं, कोई कुछ कर रहे हैं, कोई कुछ कर रहे हैं, कोई teacher है, कोई doctor है, तो वो mixed income कमाते हैं, अलग-अलग type की income, जो कि उनके द्वारा कमा ही जाती है, जिसमें आपका lawyers doctors, doctors की fees, वो salary तो नहीं है, वो तो fees है, एक doctor ये थोड़ी ना कहते है, कि तुमारा मैं daily थोड़ा-थोड़ा इलाज करूँगा, महीने का 30,000 रुपीज लूँगा, ऐसे थोड़ी ना होता है, इलाज करान जाते हो, fees देते हो, है ना, so any income from agriculture, as a doctor, as a lawyer, as a business person, as a loan giver, loan देते हो पैसा कमाते हो, mixed income of self-employed की category में आता है, इसके अलावा third category और last category, operating surplus, operating surplus, operating का मतलब है, कोई business कर रहे हो, कोई company चला रहे हो, वो company से जो पैसा कमा रहे हो, operating surplus कहा जाता है, देख सकते हो, operating surplus कहा जाता है, उसे, आप company कमा रहे हो, आपके पास अपनी जमीन का rent आ रहे है, आपके पास profit आ रहे है, आपके पास interest आ रहे है, RPI लिखता हूँ मैं आप, rent, profit, interest, या आपके पास अपनी books, book लिखी है, आपने गाना गाया है, अरजीत सिंग के तरह, दिल का दरिया, पैसा आ रहे है उससे, ठीक है ना, तो वो आपका जो भी पैसा आ रहे है, that will come under operating surplus, ये आपको कहां देखने मिलता है जी, ये आपको देखने मिलता है, under this category, income method, ये तीनों को total कर दो, आपको पता चल जाएगा देश की income, income method के ही साब से, ठीक है ना, कोई भी पैसा है, commission charge किया गया है, किसी ने कोई पैसा कमाया है, method, second method पर चलने जी, excited about the second method, the second method is expenditure method, expenditure method, खर्चा, वही शर्मा जी की family की income के खर्चे, income नहीं खर्चे अगर निकालू, तो मान लिया, savings नहीं है, मान लिया, उधार नहीं ले रहे है, तो आपको पता चल दाएगा, कितनी total income हुई है, जितनी income हुई है, उतना ही तो खर्च पा यहाँ पर इसे कहते हैं, C plus I plus G plus X minus M, यह क्या plus कर रहे हो सर, अगले पेच पर दिखते हैं, C plus I plus G, C means consumption, consumption, उपभोग, कौन उपभोग कर रहा है, कौन consumption कर रहा है, हम लोग, you and I, common people like us, घर खरीदा, गाड़ी खरीदी, फिर्च खरीदा, फोन खरीदा, टीवी खरीदा, बाइक खरीदी, हम सब खर्च कर रहे हैं, उपभोग कर रहे हैं, I for investments, investment कौन करता है, वैसे करने को तो government भी करती है, पड़ यहाँ पर, निवेश, बिजनेस में, व्यापार में कौन, बिजनेस में, व्यापारी लोग, वही तो कर सकते हैं, जी, जी, गवर्मेंट का खर्च है, गवर्मेंट की investment है, गवर्मेंट expenditure, यह जो स्कूल बन रहे है, तुमारे इस घर के पास सरकारी स्कूल, हॉस्पिटल बन रहे है, यह जो गवर्मेंट फेसिलिटीज structure, where does this come from, government uses our tax money, सरकार हमारे कर का पैसा यूज करती है, और उसको निवेश करती है, तो जो मंद्रेगा, आयुष्मान भारत, योजना, सवच्च भारत का इरादा, इरादा कर लिया हमने, सवच्च भारत मेशन, all this money is coming from the government sector, सरकार भी तो खर्चा कर रही है, businesses और हम जैसे लोग ही थोड़ना करते है, COVID lockdown के दौरा, and it was the government which was spending the maximum amount, हम लोग घर में बंद थे, गरीबों की भलाई के लिए, कई सारे खर्चे सरकार को करना पड़ता है, ठीक है न, ये बात याद रखेगा, तो बस मुद्दे की बात ये है, कि government expenditures सारा यहाँ पे आते है, and जो पैसा बाहर खर्च करके इस बाहर से समान ला रहे हो, और जो पैसा कमा रहे हो, बाहर समान बेच कर, इंडिया के products की demand दुनिया भर में है, हमारा jewelry, refined fuel, इंडिया से कई सारी चीज़ें बाहर खरीदी जाती है, फार्मसी, फार्मसीटिकल प्रोड़क्स दवाईयां, आफ माइनस जो बाहर वालों ने हम से खरीदी है, एक्सपोर्ट माइनस इंपोर्ट, यह चौथी क्याटेगरिया जी, इसको एक साथ लिखते हैं, so it includes, expenditure method includes, our household expenditure in the form of personal consumption, हमारा जो निजीगत व्याय है, उपभोग है वो, investment businessman के द्वारा, Reliance, Adani, Tata, Tesla, टेसला तो foreign हो गई, इंडिया की investments, और foreign investments, दोनों आती है, इसमें investment की category में, Tesla, Tata, अलग-अलग companies, सरकार का खर्चा, और export minus import, यह आपको देखने मिलता है, अच्छा एक बात बताओ, क्या मैं second hand चीजों को include करूँगा national income में, नहीं, एक phone मैंने खरीदा 30,000 का, अब उसे मैं आगे बेच रहा हू 20,000 का, तो क्या 20,000 की sale भी national income में जुड़ेगी, नहीं, second hand items, second hand items, देश की national income में उनकी sale नहीं जुड़ती है, क्योंकि एक बार जुड़ चुकी है, फिर से नहीं जुड़ेगी, बार बार नहीं जुड़ेगी, सो consumption plus investment plus government expenditure, plus exports minus imports, c plus i plus g plus x minus m, यह है expenditure method, और third or last, जिसका अभी आप दर्शन करी चुके हो, that is the product method, या production method, या value addition method, एक ही बात है, जहाँ पर GVA निकालते हो, product method के माध्यम से आप क्या निकालते हो, gross value addition, GVA, gross value addition, आप निकालते हो, product method के through, जिसमें आप output, कितना कमाया गया है, कितने input को लगाके, वो value निकालते हो, जिसको कह रहाता है, VA, value addition, मूल्य सनवर्धन कितना हुआ है, और इसका total कर दो, पूरी economy में value addition कितना हुआ है, कि for example, मैंने रेस्टोरेंट वाले example दिया था, कि उसने output कितना कमाया, कितना कमाया, और कितने का समान लगाया, कितना उसका खर्चा था, उसके बीच का फर्क, ऐसी अर्थिवस्था में, लाखो करोडों लोग हैं, उन सब का total कर दो, आ जाता है, gross value addition, जिसको हम, GDP मानते हैं, product method, या value added method के अंतरगत, हम इसे GDP मानते हैं, जी, अब आद समझ आई सब को, what are these three methods, and what is their purpose, ये सब को समझ आया होगा, अब आगे चलें, इंडिया, के अंदर एक और तरीका, इस्तमाल किया रहता है, देश की economic progress को देखने के लिए, that is, per capita income, ये दो अलग अलग शब्द हैं, per capita, और फिर तीसरा शब्द है, income, प्रतिव्यक्ति आये, देखो example, बहुत simple example देता हूँ, जब मैं school में था, मेरे कुछ friends थे, मेरा birthday आया, मेरी class में 40 बच्चे थे, और मैं 120 टॉफी ले गया, हर बच्चे में बाटने के लिए, ठीक है न, अब कुछ बच्चे थे जिनों मेरे को बिलकुल पसंद नहीं थे, कुछ 10 के करीब थे, I didn't like them at all, पर मैंने कहा कि सबको कुछ ना कुछ दे रह फिर कुछ ऐसे लोग थे, जो moderate, मतलब I was not even friends with them, ठीक है, दुश्मन ही नहीं थी कोई, मैंने का चलो इनको दो-दो टॉफी दे देता हूँ, तो ऐसे 20 लोग थे, उनको मैंने 40 टॉफी आ दी, ठीक है न, 10 और 40 कितना हुआ, 30 कर देते हैं, चलो, 30 तो नहीं होगा न, एक सेक कर देते हैं, round figure हो जाएगा, otherwise it would have been difficult, 25 कर देते हैं, 50 हो गया, बची कितनी, 60 टॉफी रिमेंड हैं, 60 टॉफी बची थी हैं, जो मैं अपने 5 दोस्तों में बाढ़ना चाहता था, और हर दोस्त को मैंने कहा, जितना खाना है खाओ, सबने 12 बारा टॉफी खाईं, सबने 12 बार बारा टॉफी कुछ बच्चों को मैंने दिया, ऐसा क्यों किया, क्यों कि वो मेरे बहुत अच्छे दोस्त थे, पांच ही दोस्त थे, लोगों का तो एक ही दोस्त होता है, मेरे पांच-पांच थे, besties, I told them that eat how much you want, eat it, खाओ, अब इसमें क्या हुआ कि कुछ लोगों को बहुत ज्यादा लेवेल पर मिलती है, I mean enormous wealth, as per Oxfam report 1% of Indians hold, 40% of the Indians wealth, एक प्रतिशत लोगों का 40% संपत्ति है देश की, ठीक है न, दूसरी बात, दूसरी चीज, आपको देखने मिलेगा, कि एक टाइम पर हमारे देश में agriculture dominated system था, तो middle class लोग ज्यादा थे, आज गरीब लोगों की संख्या काफी है, और अमीर लोगों की संख्या काफी है, बट सबसे जादा middle class population है, इसी तरीके से, इस example में लोग middle class, मतब जो middle level पर है, कुछ लोग ज्यादा बहुत है, कुछ लोग ज्यादा बिलकुल कम है, देश की income भी इसी प्रकार है, पर मैं toffee कितनी ले गया था, 120, कितने बच्चों में बाटने के लिए 40 में, काइदे से सबको अगर equal treatment होता, inequality नहीं होती, तो सबको 3-3 toffees मिलती, हाया ना, और कितनी, कुछ लोगों को 12 मिली है, कुछ लोगों को 1 मिली है, कुछ लोगों के साथ घोर discrimination हुआ है, भेदबाव हुआ है, कुछ के साथ extremely privileged रहा उनके साथ, उनको benefit मिला बहुत ज़्यादा, तो इस example से क्या समझ आया, that there exists inequality, पर अगर हम average देखें, तो सबको 3 मिलनी चाहिए थी, ऐसे ही देश की average निकाल दो, कि देश ने साल भर में 20 लाख करोड रुपे कमाए, और देश में 100 करोड की आबादी है population है, इतनी देश की total income थी, और इतनी देश की population है, तो जो भी figure आता है, एक लाख, जो भी आता है, दस जार एक लाख, जो भी आता है, जो भी X figure आएगा, वो देश की average income हो गई, उसी को per capita income कहते है, प्रती व्यक्ति आए, per person income, per capita income कहा जाता है, everybody understood this concept, what is per capita income, बहुत easy example, मैंन क्या बोला यह, इंडिया नॉमिक्स नहीं, easy नॉमिक्स है, बहुत easy example दिया है आपको, I hope सब को clear हुआ होगा, so average कितना आया, उस case में तीन आये था, तीन टॉफी, पर कुछ लोगों को तो 12 मिली थी, कुछ लोगों को से वेक मिली, average निकाल लिया आपने, यह है per capita income का concept, यह आपके exam में पूछा जा सकता है, पूछे जाने की संभावना है, यह बात याद रखेगा, एक और concept देखो, purchasing power parity, अब यह क्या होता है, इंडिया दुनिया की कौन से number की GDP है कोई बताना चाहेगा, कोई बताना चाहेगा, if you say 5th, you are wrong, if you say 3rd, then also you are wrong, but if you say 5th in terms of nominal GDP, and 3rd in terms of real GDP, और purchasing power parity GDP, well, तब आप गलत नहीं हो, अगर इंडिया की आप purchasing power parity देखेंगे, तो दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थवेश्ता है, हम चाइना यूएस के बाद, परचेजिंग power parity इसका मतलब क्या है, इंडिया में, मैं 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 डॉनल्स में गया, मैंने कहा, I want a burger, मैं वेजी बरगर, उन्होंने कहा, शोर सर, आपका मैं वेजी बरगर 40 रुपीज का है, आप ले सकते हैं, यूएस में गया, यूएस में मैंने बोला, I want a मैं वेजी जिस है, शोर सर, इस ओफ वन डॉलर, और अगर आज का डॉलर रुपे का exchange rate देखोगे, तो एक डॉलर करीबन 80 रुपीज का है, example के तौर पर, मतलब इंडिया में जो चीज 40 रुपे की थी, वो एक डॉलर की मिल रही है, यूएस में, टेक्निकली 80 रुपीज की, इंडिया में 40 रुपे की मिल जा रही है, मतलब इंडिया में जो एक बर्गर 80 रुपे का मिल रही है, वही इंडिया में दो बर्गर मिल जा रहे है, दो आइटम्स मिल जा रहे है, मतलब इंडिया की करंसी ओवर वैल्यूड है, क्योंकि उतने ही पैसे में जादा चीज़ें इंडिया लगी करंसी में इंडिया में मिल जा रही है जो कि हम एक developing country है लाजमी बात है कि उतनी महंगाई उतना inflation हमारे देश में नहीं होगा देश तो भी तरक्की कर रहा है न जितना बाकी देशों के मुकाबले European American countries के अंदर फिलाल है चीज़ें वहाँ पे बहुत जादा बढ़ चु हो रहा है important relevant चीज ने कराए जा रही है तो एंडिया में वही दो चीज़ें आ जा रहें तो ओगर टेशनी कली अमटा दॉलर की कितनी चीमत होनी चाहिए इंडिया में एक डॉलर में चीज़ी ओंटर या if क क norm मिल जाते हैं तो टेखनी तो $1.40 होना चाहिए था क्योंकि उतनी की value की चीज़ें आपको मिल रहे हैं अब आप एक product देखके identify नहीं कर सकते आपको basket of commodities देखना पड़ता है वस्तुओं की अलग-अलग संख्या कि देखो इंडिया और US में कुछ common चीज़ें यूज होती होंगे दोनों देशों में नहाते दोनों देशों में होंगे साबुन जूते, कपड़े, mobile phones, electronics, TV, fridge दोनों देशों में यूज होता है तो आपको उनके prices compare करने हैं कि इंडिया में मान लेते हैं इंडिया में 80,000 रुपीज का महीने में एक person गुजारा करता है वही US के अंदर किसी को 2000 डॉलर खर्चने होते होंगे महीने में गुजारा करने के लिए अपने family का अगर 1,80 रुपे है तो टेकनिकली इंडिया में आप 1000 डॉलर में गुजारा कर रहे हो और US में 2000 डॉलर में savings करता था अभी उसने कुछ समय पहले गाड़ी भी खरी दी थी फिर वो चला गया USA में USA में उसकी salary है 4000 डॉलर्स लगबग 3,5,5 रुपे कह रहा है महीने का खर्चा निकल जाए वही बड़ी बात है 1000 डॉलर का तो रेंट है बहुत महंगाई है खर्चा निकल जाए महीने का वही बड़ी बात है इंडिया से जादा कमार है बड़ देखो क्या कह रहा है खर्चा निकल जाए वही बड़ी बात है तो इसी वज़े से मैं बता रहो दोनों देशों की income level बहुत अलग है purchasing power अलग है इंडिया में एक डॉलर में तुम दो बर्गर खरीच सकते युएस में की आएगा दोनों की पर्चेजिंग पावर अलग है दोनों के बीच में की quality क्रियेश्ट करने की जो कोशिश की गई पर्चेजिंग पावर पैरिटी की जो market rate है रुपए डॉलर का एक डॉलर असी रुपए का है बट reality में एक डॉलर तो हमें 40 रुपए का देखने मिल रहा है क्योंकि उसी एक डॉलर में 40 रुपए के दो बर्गर आ जा रहे है तो टेक्निकली तो 40 रुपए ही हुआ ना यह 40 रुपए की चीज आपको मिल जा रही हो से एक डॉलर में एक बर्गर मिल जा रहा है 40 रुपीज में same product but at a lesser value इंडिया में उतनी महंगा ही नहीं है पर्चेजिंग पावर डिफर करती है इसके लिए हम क्या कर रहे है इसके लिए हम skill development को बढ़ावा दे रहे हैं ताकि बेरोज़गारों की संख्या कम हो employment level बढ़े लोगों के अंदर अच्छा skill set आ सके और लोग जादा income कमा सके ताकि देश में जादा ग्रोथ हो हम make in India को बढ़ावा दे रहे हैं के अंदर output बढ़ानी कोशिश करने हैं कह रहे हैं कि आओ इंडिया में factory लगाओ जैसे चाइना became the factory of the world now इंडिया wants to be that service sector में हम number one है पर हमें product sector में भी आगे बढ़ना है हमें तरक्की करनी है देश को बढ़ावा देना है, growth करनी है देश की जी इसलिए क्या बोला हमने कि हम service sector में भी growth करना चाहते हैं तो goods and services वस्तु और सेवा है हम ज़्यादा produce करेंगे make in India scheme के तरह, एक है production linked incentive scheme PLI scheme इसका फाइदा क्या है PLI scheme चाहता है कि इंडिया में electronics manufacture ज़्यादा production करें सरकार चाहती है इंडिया में semiconductor बने, drones बने दूसरे देशों से ना खरीदने पड़े खास तोर पर चाहिना से अभी क्या हो रहा है आप पैसा दूसरे देशों पर खर्च रहे हो उनकी economy को बढ़ावा दे रहे हो उनकी GDP को बढ़ावा दे रहे हो उनको income मिल रही है इस से और हमारी GDP नहीं बढ़ पा रही है हम 3.75 trillion dollars की economy बन चुके है recent government data के साब से और हमारा target था 2014-25 तक 5 trillion की बनने का वो target तो चलो meet थोड़ा लेट हो पाएगा बट हम 5 trillion dollar की economy बन जाएगे जब चाइना 12 trillion के करीब है USA 20 trillion के करीब है तो अभी बहुत आगे जाना है अभी हमारे आगे कई सारे countries है उन्हें पीछे छोड़ना है उसके लिए consistent efforts देश में करने होंगे production बढ़ाना होगा skill development बढ़ाना होगा लोग कोरी डिगरियां लेके घूम रहे है diploma, degree, certificates लेके घूम रहे है उनकी value को बढ़ावा देना है कि उनके पास job उन्हें मिल सके नरायन मूर्ती जी Infosys के मालिक उन्होंने कहा that most of the IT youth people who are coming from the IT sector जो colleges से pass on होते हैं उनके पास वो soft skills नहीं है जिन से वो employable बन सके तो employability बढ़ानी है employability बढ़ानी है नहीं करोगे well look at your neighbor पाकिस्तान उसके आगे कुछ बोलने की जरुवत है मुझे हाँ या ना खुद बता दो कुछ बोलने की जरुवत है बस खतम आगे real versus nominal GDP एक कहानी और सुनाओंगा अब चलते हैं हमारे let's simplify corner में what does the left let's simplify corner से देखते हैं let's simplify बहुत simple कहानी है एक गाड़ी बनाने वाली कंपनी थी 2010 में वो 5000 यूनिट कार बनाती थी आज भी वो 5000 यूनिट कार बनाती है 2023 में उसके बिलावा उस ताइम पे गाड़ी की कीमत होती थी 5 लाक रुपे बट स्टील महंगा हो गया बहुत कुछ महंगा हो गया और अब कीमत आती है 7 लाक रुपे 7 लाक पर कार पर कार अर्लियर देर आउट्पुट वोस 25 क्रोर्स नाव देर आउट्पुट इस 35 क्रोर्स कितना पैसा कमा रहे हो 25 करोर कमाते थे कुछ साल पहले आज 35 करोर कमा रहे हो clapping don't clap it's not a good news reason कितनी quantity produce करते थे पहले और कितना price था पहले इनको multiply करोगे quantity into price तो आता है कितना volume में production हो रहा है पहले 25 करोर में होता था अभी 35 करोर में होता है आपको देखने में तो यह चलावा होगा कि देखो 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 प्रोडक्शन जादा हो रहा है बट reality में क्या हो रहा है reality में units तो उतने ही produce हो रहे है production थोड़ीना बढ़ा है अरे वो तो steel महंगा हो गया तो महंगाई आपकी income थोड़ीना है पहले आप मान लीजिए 1000 रुपे किलोग्राम steel खरीदे थे example दे रहा हूँ यार बस आज 1200 रुपे किलोग्राम खरीदना पड़ रहा है rate बढ़ गया है पैसे जादा पैसे देने पड़ रहे हैं आप profit थोड़ीना कमा रहे हो खर्चा जादा हो जा रहा है करो कि अगर अभी भी 5000 यूनिट कि अभी भी अगर 5000 यूनिट ही प्रोडक्शन हो रहा है तो प्रोडक्शन तो 0 बढ़ा है कुछ नहीं बढ़ा मैं अगर पुराने price पर compare करूँ कि 5,00,000 रुपए गाड़ी का दाम होता था और आज 5000 रुपए यूनिट बिक रहे हैं तो अभी 25 करोड की 25 करोड की production हो रही है 25 करोड की पहले होती थी अभी 25 करोड की हो रही है जब मैंने आज के price को खोल के देखा current price को खोल के देखा इसे कहते हैं current price दो concept होते हैं current price and constant price इनके माध्यम से हमें पता चल पाता है कि महंगाई अर्थवस्था में बड़ी है के नहीं बड़ी है ये दो concept है current price और constant price करेंट प्राइस पर अभी के फिलाल के दाम को आप देखते हो करेंट प्राइस में अभी के फिलाल मैं प्लीज रिपीट कर रहा हूं बार बार लिसन टो इट करेंट प्राइस में अभी के फिलाल जो प्राइस चल रहे हैं उनके इसाब से आप इंकम को देखते हो और साल का था तब उन्होंने मेरे को देखा फिर वो पांच साल के बाद पोस्टिंग के बाद आय थे मैं 15 साल का हो चुका था जब मैं 10 साल का था तो मैं कुछ 5 कि अचानक से इतना लंबा हो गया बस फर्क यह कि उन्होंने मुझे काफी साल बात देखा था पांच साल में तो दुनिया बदल जाती है भी बदल गया था टो मंने कितने साल बात देखा है तो इतना लंबा चोड़ा हो गया वंकॉस about comparing मी वेंट वोस्टकिन अनुट 10 तो मैं समझ नहीं पा रहा था जबकि उनका intention अलग था, ऐसी लिए देश की GDP को भी आप current और constant price पर देख सकते हो, current prices पर अभी के हालाद दिखेंगे, अभी की स्थिति दिखेंगी, current price पर, GDP at current price पर, which is nominal GDP, which is GDP at current prices, nominal GDP, अभी के दाम पर, current prices पर, 2023 में के दाम आप देख रहे हो, कि कितना production हुआ है, ठीक है ना, पर अगर आप past data को देखकर compare करोगे, कि उस साल इतना production हुआ था, और इस rate पर हुआ था, और वो rate कितना था, अगर आप past data को देखोगे, तो उसे कहींगे, GDP at constant price, इसको कहा जाता है, base price और base effect, base price का मतलब, पुराने किसी data को, जब आप base मान लो, पुराने किसी data को जब आप base मान लो, तो उसे क्या कहा जाता है, base effect, base effect का मतलब क्या है, past के पुराने किसी data को आपने, constant मान लिया, और उससे compare कर रहे हो, ताकि actually पता चले कि volume बढ़ा कि नही अपल एक और दे रहा हूं, एक factory है जहां पर टॉफिया बनती है, एक factory है जहां पर टॉफिया बनती है, 10,000 टॉफिया बनती थी, 2010 में, 2023 में 8,000 टॉफिया बनती है, 8000 8000 8000 अच्छा 8000 टॉफिया आज के टाइम में बनती है उस टाइम पर एक टॉफिय के प्रोडक्शन की कीमत आती थी 0.10 पैसा आज कीमत आती है 0.5 पैसा उस टाइम पर 10,000 टॉफिया 10 पैसे के हिसाब से बनती थी 1000 रुपे की टॉफिया बनती थी आज 4,000 रुपे की टॉफिया बन रही है आप कहोगे देखो पहले 1000 रुपे कमाया जाता था टॉफिय बेच के अब 4000 रुपे कमा रहे है and you will be happy but don't be happy क्यों प्राइज बढ़ गया quantity कम हो गई वॉल्यूम इसलिए बढ़ा हुआ दिख रहा है पुराने प्राइस से कंपेर करो 0.10 के साब से तो पहले तो 1000 रुपे की टॉफी बनती थी अब actually मैं 800 रुपे की बन रही है अगर आप calculator में देखोगे 0.10 इंटू 8,000 करोगे तो 800 आएगा पहले से 200 रुपे का कम production कर रहे हो अगर आप यही चीज कौन से प्राइस पास्ट डेटा पे पास्ट डेटा को क्या कहते हैं कॉंस्टेंट प्राइस पर किसी चीज को कॉंस्टेंट मान लिया पुराने प्राइस को कॉंस्टेंट मान लिया compare करने के लिए कॉंस्टेंट प्राइस पर आप compare कर रहे हो ठीक है ना और कॉंस्टेंट प्राइस पर क्यूंकि आप compare कर रहे हो असलियत के सामने भी आओ प्यारे तो इसके साथ बस आपको मैं ही समझाना चाहता था constant and current prices का फरक current price मतलब अभी के दाम 2023 के क्या चल रहे हैं current prices का मतलब constant price का मतलब past का कोई data आप constant मान लेते हो और ऐसे year का जिस साल prices में जादा fluctuation ना हो जादा उतार चड़ाव ना हो, stable होना चाहिए अब जैसे कोविड के time के prices को आप कभी भी constant नहीं मान सकते बहुत उतार चड़ाव हो रहा था एक ऐसा year जब growth stable रही हो देश की, उसको constant मानते हो GDP comparison में 2011-12 वैसा year है जिसको आप देखते हो currently comparison purpose के लिए 2011-13, 2011-12 Government of India इससे base year के तोर पे use करती है GDP at current price को GDP at current price को जब आप base year से compare करते हो तो तब आता है GDP at constant price GDP at constant price और GDP at constant price ही आपका real GDP है real GDP बताता है कि actually volume बढ़ा के नहीं बढ़ा real GDP बताता है आपको कि volume बढ़ा के नहीं बढ़ा real GDP है जब चश्मा आखों से उतर चुक है real GDP, nominal GDP real GDP, nominal GDP यह चश्मा किसका चड़ा हुआ है कि आप देखी नहीं रहे महंगाई कितनी बढ़ गई है आप देखी ने रहे कि चीजों के दाम कितने बढ़ गए हैं इसका चश्मा चड़ा हुआ है नॉमिनल में inflation is included inflation is unadjusted inflation is included real में it is adjusted हटा दिया गया है निकाल दिया गया है हटा दिया गया है और इस पर प्रिलिम्स में question बन गया है इस पर प्रिलिम्स में question बन गया है फिर से बन सकता है पर इस बार आप तयार रहो गये अब हम national income के topic को खतम करेंगे आज miscellaneous topic पड़ेंगे इंडिया में historical background क्या है national income estimation का मतलब भारत में कब से और कैसे राष्ट्रिय आये देश की national income देश का review किया जाता है तो पहली बार अगर किसी ने कोशिश करी प्रयास किया कि इंडिया का national income estimate करें तो वो थे दादा भाई नावरो जी the grand old man of इंडिया आपने इनका नाम जरूर सुना होगा Indian history को पढ़ते हुए modern Indian history को पढ़ते हुए दादा भाई नावरो जी ने किताब लिखी थी the poverty and un-british rule के अंग्रेजों ने कैसे इंडिया को drain of wealth की वज़े से लूटा अब इन ही ने दादा भाई नावरो जी ने कुछ लोगों के साथ मिलकर और ये प्रिलिम्स में देखो question बन सकता है कि कौन कौन शामिल थे दादा भाई नावरो जी शामिल थे सबसे पहले आपके contender ठीक है इनका आप नाम note कर सकते हैं दादा भाई नावरो जी दूसरे थे विलियम डिग भी इनका नाम बहुत कम लोगों को पता होता है विलियम डिग भी दादा भाई नावरो जी के साथ मिलकर estimate करने की कोशिश कर रहे थे national income को इसके इलावा और भी कई सारे लोग रहें जैसे VKRV राओ और RC देशाई इन्हों ने भी अपने अपने समय में कोशिश करी इंडिया की राश्चे आये national income कितनी है उसको estimate कर सके पता लगा सके तो इन्हों ने ब्रिटिश काल के दौरान national income estimation की कोशिश करी पहली बार अगर किसी ने attempt करने की कोशिश करी थी तो वो थी दादा भाई नावरोजी की attempt 1868 के अंदर दादा भाई नावरोजी ने कोशिश किया कि इंडिया के अंदर national income को actually compute कर सके कि कि कितना national income बन रहा है उसके लिए इन्हों ने क्या किया लोगों से जाजा के पूछा कि एक साल भर में आप कितना पैसा पर परसन कमा लेते हो एक फैमिली है फैमिली मान लीजे साल भर में पांच लोग हैं और फैमिली मिलकर 100 रुपे कमाती है तो on an average एक व्यक्ती 20 रुपीज पर एर कमा लेगा आपको 20 रुपे शायद साल का बहुत कम लग रहा होगा पर एक टाइम था जब 20 रुपे में पूरा घर चल सकता था एक साल भर में तो एक टाइम वो भी था सोचिये मैं जो मुद्दे की बात समझाने की बताने की कोशिश कर रहा हूँ वो यही है कि इंडिया के अंदर नाशनल इंकम दादा भाई नावरोजी विलियम डिगवी वीके आर वीराओ और आर पहली बार किसने अटेम्ट किया दादा भाई नावरोजी ने पर क्यापिटा इंकम 20 रुपे की इसके इलावा साइंटिफिक बेसिस पहली बार साइंटिफिक मेथड यूज किया नाशनल इंकम को कंप्यूट करने के लिए तो वो यूज किया गया था वीके आर वी राओ द्वारा और ये वोड़िके द्वारा और ये क्वेश्चन बन सकते हैं एक्जाम में कि दादा भाहि नावरोजी ने नार्मल एस्टिमेशन की कोसिश करी थी ती नाइंटीन हंडेट, थर्टीवन, थर्टीटू के अंदर, नाइंटीन हंडेट, थर्टीवन, थर्टीटू में, आप देखिए पहली बार साइन्टिफिक मेथड यूज किया गया था, टू कंप्यूट धी नाशनल इंकम, ऐसा करते हुए, इंडियन एकॉनमी को इन्होंने सिर्फ प्राइमरी सेक्टर को देख रही थी, जिसमें आपके एगरिकल्चर आता है, जिसमें आपका फॉरेस्ट आता है, प्राइमरी सेक्टर, जिसमें आपका एगरिकल्चर आता है, जिसमें आपका फॉरेस्ट आता है, सबसे पहला पार्ट अगर जो था, तो वो था प् दूसरा था secondary sector जिसमें industries, construction sector, transportation sector ये दोनों इसमें आएगा, secondary sector इसमें आपको देखने मिलता था, primary sector and secondary sector, secondary sector के अंदर industries आती थी, construction, transportation, public services, businesses ये सब इसमें आता था, इन्होंने compute किया 62 रुपीज को as the per capita income of India, इन्होंने क्या किया था, कि इंडिया में 62 रुपीज पर person, per capita देश की national income है, दादा भाई नावरो जी ने किया था, दादा भाई नावरो जी ने 20 रुपीज कहा था, वीके आरवी राओ जी ने कितना कहा, वीके आरवी राओ जी ने 1931-32 में 62 रुपीज बोला, साल कौन सा था, 1931-32 का, और कितना बोला, 62 रुपे प्रती व्यक्ती, 62 रुपीज पर person, पर capita बोला, इनके द्वारा, ये बात याद रखिएगा, अब सुनिये ज़रा ध्यान से, अब मैंने क्या बताया, पहला scientific method था, जिसने compute किया national income, डॉक्टर वीके आरवी राओ जी के द्वारा किया गया था, 1931-32 के अंदर, इसके तहत इन्होंने Indian economy को दो पार्ट्स में डिवाइड किया, primary में, secondary में, for computation estimation, बट ये सरकार तो थे नहीं, क्या ये सरकार का इस्सा थे नहीं, ये तह एक normal economist, एक statistician थे, पहली बार, official basis पर, अगर किसी ने कोशिश करी, national income को compute करने की, तो वो PC महालनोबिस जी के द्वारा की गई थी, अब नाओ, PC महालनोबिस जी का नाम सुनिए, PC महालनोबिस जी ने पहली बार, first time, national income estimate करने की कोशिश करी थी, पहली बार, औ और ये national income estimation था, official basis पर, कौन से basis पर, official basis पर था, पहली बार किसी ने कोशिश करी थी, जहाँ पर government of India ने एक national income committee अपॉइंट करी थी, national income committee के head कौन थे, PC महालनोबिस जी थे, बट इसके अंदर दो और लोग शामिल थे, members के तौर पह, एक तो महालनोबिस जी थे, उसके आरवी राओ जी थे, इन तीनों की एक committee बनी थी, committee के head थे, PC महालनोबिस जी, government के द्वारा, government of India के द्वारा, created ये committee थी, national income committee, government ने अपॉइंट करी थी, जिसमें गाडगिल जी और वी के आरवी राओ, members के तौर पे थे, पहली report इस committee की 1951 में present की गई थी, 1951 में जो report present की ग हमारा देश एक साल में 8710 करोड रुपे कमाता है, ऐसी जानकारी 1951 एर में दी गई थी, अच्छा ये 8710 करोड कौन से साल में भारत में कमाये हैं, ये बताये था, आजादी के next year में, 1948-49 के अंदर की हमारा देश इतना पैसा एक साल में कमाता है, तो एक बार थोड़ा confusion clear कर देते हैं, आप लोग ये याद रखना कि 8710 करोड हमारे देश ने कमाया है, 8710 करोड, 1948-49 के अंदर ये बताया गया है, दो साल के बाद, 1951 के बाद, जब एक national income committee, government of India ने official committee के तोर पे establish करी थी, जिसके अध्यक्ष थे, PC महाल अनुबिस जी, जिसमें गाडगिल जी भी थे, जिसमें VKRV राओ जी थे, इस पर प्रिलिम्स में एक proper question बन सकता है, याद रखिएगा, ठीक है न, इस पर question बनने की संभावना है, एक और question बन सकता है कि इनके द्वारा per capita income कितना बताय गया था, PCY per capita income कितना बताय गया था, तो आपने देखा कि सबसे पहले दादा भाई नावरो जी ने बोला कि इंडिया की per capita income per person per year 20 रुपीज थी, उसके बाद आपका VKRV राओ कमिटी ने कहा कि 62 रुपीज थी, PC माहला नोबिस कमिटी ने कहा 225 रुपीज per person per year देश की average per capita income है, ये बाद ध्यान लखिएगा, उस समय GDP estimate करने का task दिया गया, काम दिया गया, ministry of statistics, program implementation के द्वारा, आज भी यही organization करती है, एक mantra लह, क्या नाम है, ministry of statistics, हिंदी मैं बोलू तो सांखिकी विभाग, statistics, ministry of statistics and program implementation, सांखिकी और योजना कार्यानवयन विभाग and program implementation, सांखिकी और योजना कार्यानवयन विभाग, mantra ले, ठीक है न? इनके द्वारा compute किया जाता है Actually उस ताइम पर जो body compute करती थी उसे CSO कहते थे Central Statistical Office But Government of India ने recently कुछ change किया है Recently CSO का merger कर दिया और इसका नाम change कर दिया Merger कर दिया Merger का मतलब क्या होता है Merger का मतलब होता है बच्चे कि जोड दिया किसके साथ जोड दिया एक और organization थी NSSO उसके साथ इसको जोड दिया है NSSO के साथ जोड दिया है 2019 के अंदर 2019-23 मई को तारीक थी 23rd में 2019 को When CSO Got merged with NSSO अब आप कहोगे NSSO क्या थी National Sample Survey Office आपके घर पे आके लोग गेट खट खटाते थे नौक नौक खोलिए ज़रा हम यहाँ आए हैं सर्वे करने के लिए National Sample Survey वाले आते थे आपके घर पे National Sample Survey Office जो पूछते थे कि घर में TV है, फ्रिज है, गाड़ी है, पंका है AC है, कूलर है यह सब NSSO वाले करते थे तो अब CSO और NSSO को एक साथ जोड दिया गया है और अब क्या बन गया है, इन दोनों को जोड कर NSO बन गया है, NSO क्या है National Statistical Office NSO National Statistical Office आज के टाइम में देश में National Income Estimation का काम करता है, पहले कौन करती थी पहले करती थी CSO CSO को किस के साथ जोडा गया CSO को NSSO के साथ जोडा गया और अब कौन करता है, अब NSO करता है अब NSO करते हैं अब NSO करते हैं, पूरे देश भर का डेटा कंपेर करते हैं, सर्वे के बिसिस पर और फिर पता लगाते हैं कि देश ने कितनी GDP कमाई है, कितनी income कमाई है, the task of estimation of GDP is in the hands of NSO implementation में आता है, remember that तो NSO इस बेसिस पर बनाया गया, आप कहोगे, कि सर NSO बनाया ही क्यों गया, तो भारत सरकार की कुछ कमीटियां थी कुछ organization थी, जिन्हों ने कहा कि थोड़ा uniform basis के अतहत, इंडिया में statistical डेशा, डेटा पेश होना हैं, तो रंग राजन कमीटी एक बड़े famous economist थे, C. रंग राजन, आज भी बड़े famous economist हैं ये, रंग राजन कमीटी, इन्हों ने कुछ सिफारिश है दी, ये कमीटी poverty, गरीबी आकलन से जुड़ी हुई है poverty estimation से जुड़ी हुई है इस कमीटी ने कहा कि NSO बनाओ क्या करेगा ये, इंडिया में statistical data ही खटा करेगा duplicacy of work, दो अलग-अलग organization सेम काम कर रहे हैं उस काम को खतम करेगा, एक ही organization एक ही काम करेगी इसके साथ साथ central level पर state level पर, दो अलग-अलग level पर data gathering होती है statistical agencies के द्वारा उसको combine करके, एक single level पर, national level पर हम create करेंगे, ऐसा बोला इन्होंने, और इन्होंने कहा, NSO National Statistical Commission या National Statistical Organization जैसी body बनाओ, क्या फाइदा, central level पर अलग data होता है, state level पर अलग data collect होता है, इसका कोई फाइदा है क्या, नहीं कोई फाइदा नहीं है, इन्होंने कहा, तीन director general, तीन DGs, जो की Ministry of Statistics and Program Implementation के तहट आते हैं, National Sample Survey के director, Coordination Administration and Policy के director, और Statistics Department के director, ये तीन department है, याद मत रखना, बस बता रहा हूँ, question क्या बनेगा, प्रिलिम्स में, कि uniformity होनी चाहिए, direction के अंदर, uniformity क्यों नहीं थी, uniformity इसलिए नहीं थी, क्योंकि तीन अलग-अलग लोग एक ही काम करते थे, तीन अलग-अलग लोगों के office को, एक single secretary के office के जोड दिया, इसलिए uniformity आई, ठीक है ना statistics का department अलग चलता था, statistics के secretary अलग थे, ठीक है, इसके अलावा, coordination और policy making, administration and policy making उसके अलग होते थे, और इसके बाद last third जो department था, जो की आपका national sample survey का था, उसके भी एक अलग secretary होते थे, director general होते थे, pardon me, तो इन तीनों के DG को हमने बोला कि आप ना एक ही person को report करोगे, ताकि एक जैसा uniform काम हो सके, वो है, secretary of, senior I.S. officer होते हैं, और Indian Statistical Service के भी कई सारे लोग होते हैं, secretary of ministry of statistics and program implementation, इन ही को report करो, ताकि सब मिलकर uniform basis पे काम करो, ये नहीं कि सब अपने अलग-अलग राग गा रहे हैं, अपना अपना गाना गा रहे हैं, ऐसा नहीं होना चाहिए, सब एक ही person को report करें, ये है important बात, और इसी के basis पर, रंग-राजन committee ने ये सज़स किया कि uniformity लाओ, एक single person को authority लो, कि वो बाकी सब की reporting अपने पास रखेंगे, और बन गया National Statistical Office, अब statistics, सर्वे, coordination, policy making, सब कुछ ये करते हैं, सब इनी का काम है, एक और इन्होंने committee बनाने की बात करी, कि National Statistical Office तो ठीक है, समझ आता है, बट committee, national statistical commission बना कर, ये committee ये commission बनाने की इन्होंने बात करी, इन्होंने कहा, कि राश्च्ट स्तर पर, देश के लेवल पर एक single commission बना दो, इस single commission का काम क्या होगा, कि हमारे पूरे देश के लिए uniform statistical parameters बनाएगा, कि ऐसे नहीं कि बिहार में statistics अलग तरीके से बनाए जा रहे हैं, UP में statistics अलग तरीके से बनाए जा रहे हैं, central level पे अलग तरीके से बनाए जा रहे हैं, 2005 में National Statistical Commission बनाए गया था, और एक independent body है, एक autonomous body है, अपने काम खुद से करते हैं, fully complete independence के तहत, इनको बनाए गया, काम बस यही था, कि statistical agencies जो problem face करती थी ना, data collection में, उन problems को दूर करें, तो क्या objective है, प्रिलम्स में इस पर question बन सकता है, कि जो data collection के अंदर problems आती हैं, उन data collection की problems को, real time basis पर solve करें, basis जिस basis पर data collect किया जाता है, उसको efficient बनाए, उसको transparent बनाए, तो उसको अलग-अलग तरीके से हम, इंडिया में ऐसे efficient तरीके से provide गरे लोगों को, ताकि data लोगों की भलाई के लिए use हो सके, अब national income, compute करने के लिए, हमने अपनी economy को, तीन sectors में बाट रखा है, एक है agriculture, कि agriculture का कितना contribution है वो देखेंगे, एक है आपका हमारा industrial sector, secondary sector जिसे आप कहते हो, और एक है आपका third service sector, सबसे ज़्यादा देश की income में contribution, service sector का होता है, आपकी IT companies, BPO, call centers, गुरगाओं, पूने, बेंगलूरू, हाइदराबाद, चेन्नाई, ऐसे जगहों का, service sector में बहुत बड़ा contribution है, ये बात याद रखनी है, तो इन तीन sector के basis पर, देश की national income compute की जाते हैं, अब आपका होगे agriculture में क्या हैगा, वही ही सारी चीज़ है, जो चीज़ जमीन से जुड़ी हुई है, खेती, किसानी, agriculture, forestry, जंगल से पेड़ काट कर, furniture बनाते हो, fruits लेते हो, fishing, मचली पालन हो गया, और animal husbandry, जो मचली पालने से पैसा कमाया जाता है, और जो जानवर पालने से, जो गाए, भैस, दूद बेचकर आप पैसा कमाते हो, ये सब agriculture sector और agriculture से जुड़े हुए sectors का पार्ट है, ये बात याद रखनी है, दूसरी बात याद रखेगा, second point ये है, कि second चीज़ आपकी आती है, forestry, forest sector, forest sector agriculture का पार्ट है, प्लीज इसको confuse हो जाओगे, आपका भी याद नहीं रहेगा, कि ये कैसे हो सकता है, agriculture का पार्ट है, अब अगली industry पे चलते हैं, next industry है आपका, secondary sector, industrial sector, ये second sector है आपका, इसमें आपको देखने मिलेगा, industrial sector के अंदर, कि इंडिया में, industrial sector के अंदर, आपको कई सारी factories, कई सारी manufacturing sites, देखने मिलती है, जो कोईला आप माइन करके लाते हो, उसको अगर आप और किसी industry में यूज़ करे हो, जैसे कि steel, steel manufacturing, तो वो secondary sector में आएगा, बिजली बनाना, gas production, construction, ये सब आपका, इंडस्ट्री या secondary sector का पार्ट है, थर्ड, tertiary sector, जिसे trade sector भी कहते हैं, या service sector, इसमें आता है आपका IT companies, software, consultancy, defense sector, financial sector, bank वगरा इसमें आते हैं, transportation, storage, सब इसमें आएगा, टीवी जो देखते हो, YouTube पे जो मैं आपको class दे रहा हूँ, हमारे द्वारा कमाई गई इंकम भी, इसी sector में आईगी, और इस basis पर compute किया जाता है, देश का national income, अब national income में, GDP, GNP, NDP, NNP आता है, इनको आप अलग-अलग तरीके से भी classify कर सकते हो, ये चार method है, और इनको आप आठ तरीकों से classify कर सकते हो, जैसे GDP at market price, GDP at factor cost, जैसे GNP at market price, and GNP at factor cost, ऐसे ही NDP at market price, NDP at factor cost, अरे सर ये क्या हो रहा है, ऐसे ही NNP at market price, and NNP at factor cost, अब आप कहोगे सर, आपने हर method को दो पार्ट में break कर दिया, ऐसा क्यों? Actually, ये दो price होते हैं, एक होता है आपका market price, जिस दाम पर कोई चीज मार्केट में बिखती है, और एक होता है factor price या factor cost, वो price जिस prices पर, जिस के basis पर आपको, अपना product बनाने का मौका मिला, जैसे for example, अगर कोई TV बना रहा है, टीवी बनाने में raw material जो use हुआ है, वो 50,000 का use हुआ है, उस पर आप profit लगा होगे कुछ, उस पर आप taxes जोड़ोगे, tax सरकार GST लगाती है कि नहीं लगाती, आप कुछ भी खरीदने जाते हो, दुकानों के अंदर, shops के अंदर, तो क्या आपको उसके basis पर, पैसा, tax का देना पड़ता है कि नहीं देना पड़ता है, बिल में लगा होता है नहीं लगा होता है, अफकोर्स लगा होता है, तो factor cost तो आपकी सिर्फ factors of production की cost है, raw material की cost है, याद है चार factor of production पड़े थे हमने previous classes में, अगर नहीं देखी है previous वीडियो तो वो भी देख लेना, यह मैं बता चुका हूँ, land, भूमी, labor, श्रमिक, capital, पूंजी, और entrepreneurs, entrepreneurs, उद्यम, शील, व्यक्ती, entrepreneur, उद्यम, शील, जो business करना चाहते हैं, जिनको profit मिलता है, जो land दे रहे हैं, जमीन दे रहे हैं, उनको rent मिलता है, ठीक है जी, जो second चीज आपकी, land के लावा labor दे रहे हैं, उनको labor के बदले क्या मिलती है, उनको मिलता है, salary, wages, जो capital दे रहे हैं, उनको क्या मिलता है, पूंजी देने वाले लोगों को, उनको दिया जाता है, जो capital दे रहे हैं, जो पूंजी दे रहे हैं, उनको क्या मिलता है, उनको मिलता है, interest, मैंने अगर आपको पैसा उधार पे दिया, आप मुझे ब्याज दोगे के नहीं दोगे, यह सी free में पैसा लेके बैठ जाओगे, और जो इन तीनों का इंतिजाम करते हैं, बिजनेस शुरू करते हैं, जमीन पे आफिस खोल कर, लोगों को नौकरी पे लगके, उसमें पैसा लगा के बिजनेस के अंदर, उनको क्या मिलता है, उनको मिलता है profit, तो इसलिए entrepreneurs को profit कमाने का मौका मिलता है, ये चार क्या होते हैं, लैंड लेबर, कैपिटर, अंट्रेपरिनर, इन चार को क्या कहते हैं, इनको कहते हैं, F.O.P. Factor of Production, उत्पादन के कारक, ठीक है जी, तो ये F.O.P. Factor of Production, जिसमें Factor Cost भी आता है, जिसमें Market Price भी आता है, ये दोनों आपके Concepts में, Factor Cost में भी, Factor of Production की Cost है, Market Price में भी Cost है, बट फर्क ये है, कि Market Price में Tax लगता है, एक एक जामपल और देता हूँ, आपकी एक Factory है, जिसमें आपको इचीज 300 रुपीज का बनाते हो, Market में जाके उसे 500 रुपीज का बेचते हो, हो सकता है, उसमें आपसे सरकार ने कुछ indirect tax लिया हो, जैसे GST, Goods and Service Tax, जैसे GST, Goods and Service Tax, हो सकता है के नहीं हो सकता, Yes or No, Of course हो सकता है, Goods and Service Tax, Of course लगाया जा सकता है, तो बस मूत्बे की बात यही है, कि 300 रुपीज से, 500 रुपीज में आप बेच रहे हो, 300 तो उसकी internal cost है जी, अगर 500 में बेच रहे हो, तो इसका मतलब यही है, कि आपने जो 200 रुपे उस पे लगाए हैं, वो आपका profit margin हो सकता है, tax हो सकता है, अच्छा एक और चीज हो सकती है, कि आपकी जो factor cost है, raw material का price है, उस पे आपने indirect tax दिया, आपका 300 रुपे का raw material था, सरकार कहा रही है कि 20% tax दे दो, example दे रहा हूँ, 20% tax दे दो, तो 300 का 220% कितना होता है, 60 रुपीज होता है, तो 360 रुपीज, अब 360 रुपीज, अगर आपका, tax लगने के बाद cost होगे, सरकार कहा रही है, यार थोड़ा ज़ादा हो गया, गरीब इंसान तो इतना खरीदी नहीं पाएगा, जैसे cylinder है, cylinder सरकार को market में पढ़ता है, 1000 रुपे का, सरकार आपको देती है 800 रुपे के, example दे रहा हूँ, वो 200 रुपे कहां से आते हैं, वो 200 रुपे सरकार अपनी pocket से दे रही है, क्या बोला मैंने, government को एक cylinder की cost पढ़ रही है, 1000 रुपे, ठीक है, उसके बाद, आपको as a consumer वो cylinder 200 रुपे सस्ते पर मिल रहा है, 800 का मिल रहा है, वो 200 रुपे कौन bear करेगा, वो government bear करेगे, वो खर्चा सरकार उठाएगी, और क्योंकि वो खर्चा सरकार उठाएगी, तो सरकार ऐसे खर्चों को subsidy कहती है, क्या कहती है, subsidy, आपके bank account में subsidy आती है न सीधा, ऐसा क्यों किया government ने, गवर्मिन ने आपको सस्ते प्राइस पर वो देने के लिए चीज ऐसा किया, अब जैसे factor cost 300 रुपीज थी, और आपको देखने मिलेगा, उस पर indirect tax 20% लगा है 60 रुपीज, तो यह हो गया 360 रुपीज का, पर आप चाते हो market में लोगों को, यह 330 रुपीज का ही मिले, तो एक काम करो, जिन्होंने कोई चीज produce करी है, उन्हें subsidy दे दो, उन्हें कहदो कि या तुम 360 की चीज, 330 में ही बेचो, जो 30 रुपीज का तुमारा loss हो रहा है, वो government अपनी जेप से तुमें दे देगी, ताकि consumer को जन्ता को सस्ते में, 330 रुपे में ही product मिले, how does that sound, जन्ता कहीगी सर, it sounds brilliant, हमें कोई दिक्कत नहीं है, हमें दे दो पैसा, हम subsidy लेने के लिए तैयार हैं, और इस basis पर subsidy provide की जाती है, अब मुद्दे की बात यह है, कि formula क्या बना, factor cost में से, indirect taxes, factor cost में से, indirect taxes आप add करते हो, subsidy आप minus करते हो, subsidy आप minus करते हो, तो आपके पास क्या आता है, आपके पास आता है, क्या चीज, what do you get, market price, मतलब 300 रुपे की चीज में, पहले आपने tax लगाया, 60 रुपे, आपने का, अरे ये तो 360 का हो गया, हम तो जनता को, 330 रुपे का बेचना चाहते हैं, तो अरे seller सुनो, seller तुम market में product, 330 का बेचो, seller कहेगा, कि सर मुझे किसी डॉगी ने तो काटा नहीं है, मैं क्यूं आपको, 360 की चीज, 330 में दू जनता को 330 में दू, गवर्मेंट ने का, अरे फिकर नॉट, 30 रुपीज हम अपनी पॉकिट से आपको दे रहे हैं, तो 330 आप consumer से कमाओगे, 30 रुपीज हम से कमाओगे, you will get 360 only, जिसमें से 60 रुपीज वापस आप हमें tax दे देना, अरे सर ये क्या अदला बदली कर रहे हो, टैक्स दो, टैक्स लो, टैक्स दो, टैक्स लो, सबसीडी दो, टैक्स लो, ये क्या चल रहा है, is it a machine, is it a joke, गवर्मेंट एक काम कर दो, कि आप हमसे सिर्फ 30 रुपे टैक्स ले लो, गवर्मेंट ने कहा, हाँ ये भी कुछ बुरा नहीं है, मैं तुम से 30 रुपे टैक्स लेता हूँ, कंजूमर को 330 रुपे का प्रोड़क्ट मिलेगा, इसमें भी कोई समस्या नहीं है, क्योंकि हमें एक तरफ पहले सरकार को आप टैक्स दे रहे हो, फिर उसी टैक्स का पैसा सरकार आपको वापस कर रही है, क्योंकि है कोई सेंस है इस बात का, is it sense, I mean, it is making any sense, is it sensible, no it's not, it's not at all sensible, इसी लिए तो मैं आपको समझानी कोश्च कर रहा हूँ, कि 300 रुपे की चीज़ पर 60 रुपे आपने जोड़ा, माइनस 30 किया, अरे इससे अच्छा है, सीधा 300 पर 30 आड़ करो ना, तो यह फॉर्मूला बन जाएगा, indirect tax, माइनस subsidy, जिसको एक और टर्म से बुलाए जाता है, net indirect tax, इसको एक टर्म से बुलाए जाता है, और लोग बन गया फॉर्मूला, factor cost plus net indirect tax equals to market price, and you have got the formula, अब आब GDP, GNP, NDP, NNP, factor cost पर भी खोच सकते हो, आप market price पर भी खोच सकते हो, चीज़े कितने दान पर बिक रही हैं, आप यही तो देखोगे, कि income कितनी कमाई जा रही है, या तो आप 300 पर देखोगे, या 330 पर देखोगे, दो अलग अलग price है, ना, एक है factor cost, cost of production की cost, और एक है आपका market price, market में कितने का बिकरा है, after taxes and subsidy, तो आप दोनों तरीके से GDP calculate कर सकते हो, GDP ही नहीं, NDP भी, NNP भी, यह सारे methods आप यूज़ कर सकते हो, यह बात clear हुई सबको, ऐसा क्यों किया जाता है, ताकि दोनों का पता चल सके, एक तो producer level पर, कितनी income कमाई गई है देश में, और एक consumer level पर, market level पर कितनी income कमाई गई है देश में, best माना जाता है, NNP at factor cost, जो इंडिया में नहीं, ग्लोबल लेवल पर best माना जाता है, इंडिया में हम थोड़ा GDP की तरफ ज़ादा जुके हुए हैं, सीखे ना, बस, this is it, as simple as that, personal income and personal disposable income, हम यह topic समझने जा रहे हैं, economics के point of view से, और prelims में इसमें question आ सकते हैं, देखो अब तक हमने क्या पढ़ा है, अब तक हमने पढ़ा है कि national income होता क्या है, what national income is, इसको find out कैसे करते हैं, तीन estimation method, income method, output method, और हमारा third था product method, इसके इलावा national income को अलग-अलग तरीके से कैसे express कर सकते हैं, जैसे GDP, GNP, NDP, NNP, GDP at market price क्या है, GDP at factor cost क्या है, आपने लोगों ने पिछला lecture देखा ही नहीं है, उसमें सब कुछ cover करा हुए, तो एक बार देख लेना जाकि, अब देखो national income, तो अब हम समझ गए हैं, मैंने last class में बताए था, सबसे purest form of national income is NNPFC, एक बाद जाके इसको आप previous lecture में revise कर लेना, सबसे पहले चीज़ आज की, personal income क्या होता है, economics में personal income का concept वो नहीं है, जो आप सोच रहे हो, कि सर मेरी income मतलब personal income, ऐसा नहीं होता है, personal income, actually economics के concept वो है, आप देखते हो, पूरे देश की national income कितनी है, कि इंडिया के अंदर, 140 करोड लोग मिर कर कुछ पैसा कमा रहे हैं, मान लेते हैं, 2,00,00 करोड रुपे कमा रहे हैं साल का, example के दोर पे दे रहा हूं, मान लेते हैं, it is 2,00,00 करोड रुपीज, ठीक है जी, साल भर में इतना पैसा कमा रहे हैं, हम सब लोग, हम सब देश के नागरिक, अच्छा, उसमें से कुछ पैसा, आपका provident fund के लिए करता है, आपको पता है, जो लोग जॉब करते हैं, उनको provident fund में कुछ पैसा जमा कराना होता है, ये तो हम सब को पता है, yes or no, please confirm, आप और मुझे हम सब को पता है न, provident fund में pension के लिए पैसा काटा जाता है, अफ्कोर्स हमें पता है सर, तो provident fund के लिए जो पैसा काटा जाता है, आपने government job करी या job करी, 60 साल की एज में आप चाहते हो, आपने बच्चों की शादी करवाना, या घर खरीदना, या world tour करना, तो कुछ पैसा आपके हाथ में होना चाहिए, 40-50-60 लाख retirement होते ही, आपके हाथ में आना चाहिए, yes, तो आप lifelong हर महीने कुछ पैसा सेव करते हो, employee provident fund organization के साथ, जो कि आपको बुढापे में, आपकी जब retirement होती है, तब आपको मिलता है, ये आपका provident fund, एक तरीके का social security contribution है, समाजिक सुरक्षा के लिए योगदान है, आज पैसा जोड़ रहे हो, ताकि future में आपको मिल सके, अब provident fund और pension में फर्क क्या है, pension का मतलब है, वो पैसा जो की आप एक बार 60 साल के हो जाते हो, 60 years के हो जाते हो, हर महीने आपके महीने का खर्चा चलाने के लिए आपको मिल रहा है, वो आपका pension का पैसा है, दोनों में फरक समझ गए, provident fund का मतलब क्या है और pension का मतलब क्या है, provident fund एक साथ मिलता है, एक installment में मिलता है, large sum of money, और pension जो है आपका, वो हर महीने कुछ-कुछ पैसा मिलता रहता है, आपके retirement के बाद, आप जब एक बार retire हो जाते हो, उसके बाद वो pension का जाता है, इन दोनों को social security contribution का जाता है, मान लीजिए आपकी income एक लाग रुपे है, तो आपके पास हाथ में एक लाग रुपे ही आते हैं, या PF कट के आता है, तो एक लाग आपकी income नहीं हुई, जो पैसा आपके पास पैसा कटने के बाद आ रहे है, जैसे एक लाग में से 10% provident fund का पैसा कट जाता है, तो आपके पास तो सिर्फ 90,000 आ रहे हैं, 10,000 तो आपके provident fund के लिए जा रहे हैं, जो आपकी अभी personal income नहीं है, आने वाले time में बन सकती है, आपके पर अभी personal income नहीं है, क्योंकि वो आपके benefit के लिए future के लिए जोड़ा जा रहे है, तो ये कभी भी national income में add नहीं होता, आपको मेरे पीछे formula दिख रहा होगा, national income minus social security contribution, ठीक है जी, अब एक और बात समझो, national income में से ये social security contribution, ये जो pension provident fund का पैसा है, undistributed corporate profits क्या है, company पैसा कमाती है, Reliance, Adani, बड़ी-बड़ी कमपनिया, Samsung, Sony, ये कमपनिया पैसा कमाती है, इनके जो shareholders है, उनको पैसा दिया जाता है, company के profits में से, जैसे for example, मैं कल जाके, TCS, Tata Consultancy Service का 1% का share खरीद लो, 1% का मैं owner हूँ, तो उसके future profits का 1% भी, मुझे मिलेगा, share क्यों खरीदा, ताकि उस company का मैं owner बन सकूँ, उनके profits का एक हिस्सा मुझे मिल सके, ये बात याद रखिएगा, एक हिस्सा, एक part मुझे मिल सके, और जो part मुझे मिल रहा है, जो हिस्सा मुझे मिल रहा है, इस part of the whole company's profit, उसे हम dividend कहेंगे, इन्दी में लाबांच कहेंगे, पर एक बात बताओ, company ने कहा है, कि इतना पैसा देंगे, पर दिया नहीं है, अभी distribute किया नहीं है, तो क्या वो मेरी income होगी, मैं क्या बोल रहा हूँ, company ने पैसा कमाया, shareholders में distribute नहीं किया, distribute कर दिया होता, तो हमारी income हो जाती, पर वो हमारे में distribute नहीं किया, क्या ऐसे profits आपकी income कही जाएगी, will it be considered to be your income, absolutely not, आपको मिला है, नहीं मिला न, तो पैसा खर्चने के लिए हाथ में है नहीं जेब में है नहीं है नहीं, नाशनल इंकम मैंसे माइनस करो, इसे मैं कहता हूँ, UCP, Undistributed Corporate Profit, जो बाटे ही नहीं गए हैं, जो distribute ही नहीं करे गए हैं, अच्छा, उसके इलावा, गवर्मेंट अपनी तरफ से, आपको कोई पैसा सबसिडी के तौर पे दे रही है, कि गरीब है, कोई बात नहीं, PM किसान योजना का नाम सुना है, मैं ना इतना interconnection create करता हूँ, हमारी क्लास में, कि आप अच्छे से चीज़े समझ पाते हो, एक सरकार की योजना है, प्रधान मंत्री किसान सम्मान निधी, PM किसान, साल का 6,000 रुपे आपको मिलता है, 6,000 रुपीज in your bank account, आपके bank account में 6,000 रुपे आता है, PM किसान योजना का पाइदा ये है, कि गरीब किसान, जिनकी इंकम बहुत कम है, उनको भी कुछ पैसा मिल सके, ये एक example है, transfer payment का, आप मुझसे पहले तो यही सवाल पूछोगे, transfer payment क्या है, आज मान लो अगर मेरा birthday है, तो आप सब लोग मुझे gift देना चाहोगे, ख्याली पुलाओ पकालो, मैं भी खुश हो जाऊंगा, आप भी खुश हो जाना सोचके, कि मैं expect करूँगा, कि आप मुझे gift दोगे, है ना, क्या आपने मुझे gift दिया, उसके बदले में आपको पैसा दूँगा, कि आरे thank you for this gift, यह लो पैसा, gift पैसी के बदले में होता है, नहीं, मम्मी पापा pocket money देते हैं आपको, तो वो बदले में कहते हैं कि, बेटा यह कर देना तभी pocket money मिलेगी, अरे salary थोड़ी ना है, pocket money महीने का खर्चा निकालने के लिए है, आप जो government को tax pay करते हो, government सिर्फ उसके बदले में, immediately कुछ मांगते हो, नहीं न, tax pay करना आपकी duty है, आप मंदिर में दान करते हो, तो मंदिर में दान करते समय, बदले में आप कुछ transaction करते हो, कि भगवान ये लो दान, तुरंत मुझे कुछ दो, तुरंत तो कुछ नहीं मांग रहे न, transaction नहीं हो रही न, financial transaction थो रही है, charity लोग दान करते हैं, school, college के अंदर पैसा देते हैं, school, बच्चों की fees भरते हैं, lottery मिलती है आपको, ये एक तरफा payment है, जिसके normally अदला बदली नहीं हो रही है, जैसे कभी भी कोई transaction होती है, या किसी दुकान पर जाते हो, भईया ये लो 100 रुपीज, मुझे एक dairy milk, silk, chocolate दे दो, आपने 100 रुपीज दिये, उन्होंने आपको chocolate दी, इस इस ट्रांजाक्शन, टू वे ट्रांजाक्शन, आपने पैसा दिया, उन्होंने चॉकलेट दी, आप लेके चले गए, टू वे ट्रांजाक्शन है, transfer payment का मतलब है, कि one वे ट्रांजाक्शन, आप सिर्फ किसी को पैसा दे रहे हो, या पैसा ले रहे हो, मम्मी पापा आपको pocket money दे रहे है, आप सरकार को tax दे रहे हो, आप कहीं donate कर रहे हो, school college आपको scholarship दे रहा है, lottery जीत रहे हो, पर सर्फ लोटरी की ticket भी तो खरीदते हैं, तो फिर तभी तो lottery जीतने का मौका मिलते हैं, बेटा 10 रूपे की ticket में, अगर 10 करोड निकल जाए ना, तो वो transaction नहीं होती है, वो transaction नहीं है, ठीक है ना, एक तरफा transaction है, two way transaction नहीं है, trade नहीं हो रहा, तो इन्हें transfer payment कहते हैं, मैंने ये transfer payment का concept बताया क्यूं है, मैंने इसलिए बताया, क्योंकि ऐसी transfer payment, इस concept में add होती है, इस concept में add होती है, अब नहीं समझ आया, एक और example देता हूँ, मुझे एक बात बताओ, मेरी income कितनी होगी साल की, मैं आपसे सीधे तोर पर पूछ रहा हूँ, कि मेरी income कितनी होगी साल की, आपको उसका answer करना है, पहली चीज तो, एक लाक रुपे, जो मैं normally कमा रहा हूँ, समान बेचके वो, जिसमें से, सरकार मुझसे 5,000 रुपे ले लेती है, साल का, provident fund में डालने के लिए, कमपलसरी किया हुआ है, उसके इलावा, मेरे को, एक company के अंदर, 20,000 का profit मिलना है, जो आज भी distributed नहीं है, या मेरी company ने 20,000 का profit कमाया है, पर वो distribute नहीं हो रहा, जिसको मैं, अन्युमेरिकल पूछे हैं, ना UPSI ने, तब से मुझे डर लग रहा है, कि कभी ऐसा कोई numerical question, एकॉनमिक्स में, civil service exam में ना आ जाए, UPSI हर साल pattern बदल देता है, 2023 में बदल दिया question पूछने का pattern, 2024 में questions का ही pattern ना reframe कर दे, इसलिए मैं conceptual clarity दे रहा हूँ, इतना depth में कहीं कोई नहीं पढ़ाता है, पर उससे पैसा कमाते हैं, उनकी पूरे देश भर की total income ले लो, A, ये पूरी, A section में पूरी देश की total income आवे, A लिखा है जान मुझके, मैंने इसके आगे ताकि याद रहे, B में क्या आएगा, जो provident fund, जो social security contribution है, ये minus होता है, A minus B, C में क्या आएगा, undistributed corporate profit, जो भी आपको distribute ही नहीं हो रहे है, मिली नहीं हो रहे है, ये हो गया C, A minus B minus C, और transfer payment हो गया D, ठीक है न, ये add होता है, ये add होता है, तो A minus B minus C plus D, ये आपका national income बन गया, अगर by chance समझ नहीं आया, एक बार recorded lecture देखना, सब मक्खन की तरह आपके लिए, simple and very very smooth हो जाएगा, don't worry, it's a very simple concept, बस आपको एक बार समझ लेना है, मतलब क्या कह रहा हूँ मैं चीजों का, फिर बहुत असानी से आपको समझ आ जाएगा, कि formula है, national income minus social security contribution, अभी ये social security contribution और undistributed corporate profit bracket में लिखा है न, तो मैं देखो एक बात समझो, मैं 100-20-30 लिखूं, या मैं 100-20-30 लिखूं bracket में, ये एक ही बात है बाबू, इतनी math स्टों सब को आती होगी, वो चाहे दोनों चीजन लिखी हो, कोई फरक नहीं पड़ता, बात एक ही है, इससे भी answer 50 आएगा और इससे भी answer 50 आएगा, उसी तरीके से ये formula में national income minus bracket में social security contribution and undistributed corporate profit लिखा है, और फिर बाद में transfer payment लिखा है, तो गलती से भी confused नहीं होना है, परसनल income का formula, व्यक्तिकताय का formula समझ आ गया, क्या होता है, यह आपका NCRT में दिया था, आप अब इससे बहुत अच्छे से answer कर सकते हैं, अगर इसकी definition देखनी है, यहां लिखी है definition, कि personal income is the total income received by the individual, individual मतलब आप और मैं देश की जनता, from all sources, चाहे goods बेचके पैसा कमायो, समान बेचके, सर्विस प्रोवाइड करके, पैसा कमायो, वो पैसा, पर इस में से कभी भी direct tax, income tax कटा हुआ, नहीं होता है, और यही question prelims में पूछा रा सकता है, कि personal income मैं से direct tax deducted होता है, false, बिल्कुल गलत होगा, personal income मैं से direct tax deducted नहीं होता, personal income is not any amount, from which direct tax is already deducted, it's not that amount, personal income मैं direct tax, मतब income tax कटा ही नहीं है, मतब इसमें tax कटेगा, मतलब कि आपने सब कुछ खर्चे कुर कुर के, अगर आपने 70,000 रुपे कमाया है, फिर भी सरकार घर के बार खड़ी होगी, कि आओ tax निकालो, उसमें से भी कुछ tax देना पड़ेगा, मान लिज़े 20,000 रुपे tax देना पड़ेगा, तो आपकी income तो सिर्फ 50,000 हुई है, तो personal income जो है, उसमें अभी आपने tax नहीं चुकाया, वो income होती है, और इसी का एक और variant, जिसको हम personal disposable income कहते हैं, tax उसमें से reduce होता है, personal disposable income का formula है, personal income minus direct taxes, अब एक और example से, क्योंकि कोई भी concept मैं simplify करता हूँ, तो मैं example ज़रूर लेकर आता हूँ, तो एक और example से अब चीज समझते हैं, और प्लीज, screen पर focus, आख, कान, नाख, सब खुला रखना, और ध्यान से बात मेरी सुनना, मैंने क्या बोला, personal income क्या होता है, देश के level पर find करते हो, नाम personal income है, पर देश के level पर find करते हो, देश के 140 करोड लोगों के लिए, कैसे find किया जाता है, ए, देश भर की national income कितनी है, मतलब 140 करोड लोगों ने good services बेच कर, कितना पैसा कमाया, minus B, social security contribution, जिसमें pension, provident fund, corporate profit, companies के वो profit, वो जो अभी तक बाटे नहीं गए हैं, जो अब तक distribute नहीं करे गए हैं, undistributed corporate profits, UCP, minus कर दो, इसके इलावा D, transfer payments होती हैं, वो इसमें add कर दो, क्या आएगा ये सब करकरके, सब add minus करके क्या आएगा, A, minus B, minus C, plus D, करके आपके पास आएगा, personal income, अब personal income मैंसे भी तुम, income tax minus कर दो, और सिर्फ income tax ही क्यों, क्योंकि मैंने direct tax बोला था, और income tax एक तरीके का direct tax है, पहले होते थे, wealth tax पहले होता था, अलग-अलग type के taxes, अब आपका सिर्फ income tax नाम का, एक personal tax है, direct tax है, ऐसे तो कंपनियों के उपर भी tax लगता है, पर हम व्यक्तियों की, individuals की बात कर रहे हैं न, इसलिए कंपनियों के उपर, जो भी tax लगता है, नहीं लगता, उससे हमें फर्क ही नहीं पड़ता, personal income मैंसे, आपने, मतलब A, minus B, minus C, प्लस D मैंसे, आपने, direct tax माइनस किया, तो आपके पास आ गया, personal disposable income, अब आप कहोगे, सर ये personal income है, बीच में आपने एक शब्द लगा दिया, और आप कहे रहे हो, एक अलग formula बन गया है, ये personal disposable income क्या है, disposable शब्द का मतलब क्या होता है, तो इससे बताने से पहले, वो याद रखो, हम नीले नीले रंग के disposable mask खरीदते थे, कोविड लॉक्डाउन के दुरान, हम सब ने खरीदे हैं, आपने भी खरीदे होंगे, उनको disposable क्यों कहते थे, क्योंकि mask लगाया, पहना और जब उसका काम खतम हुआ, तो उसे छोड़ दिया, फेक दिया, इस्तमाल नहीं किया, मतलब use करने के बाद throw कर दिया, disposable का मतलब है, जो आप use कर सकते हो, फिर उसके बाद use कर, उसका खतम हो जाएगा, जिसको आप use कर सकते हो, disposable का मतलब समझते हो न, what can be used or utilized, वो आपका disposable कैटेगरी में आता है, तो personal disposable income का मतलब, वो income आपकी, जिसको आप use कर सकते हो, जिसको आप खर्च कर सकते हो, एक बात बताओ, अगर personal income आ जाती, 10 लाक करोड रुपे, जिसमें से सरकार को 2 लाक करोड रुपे दे दिया है, तो 2 लाक करोड तो आप खर्च ही नहीं सकते न, क्योंकि सरकार को दे दिया है, 10 माइनस 2, 10 में से 2 माइनस करो, 8 लाक करोड जो आपके हाथ में है, आप actually वही खर्च सकते हो, यह आपका Personal Disposable Income की क्याटिगरी में आते हो, मतलब जो पैसा, Personally यह आप Dispose Of कर सकते हो, खर्च सकते हो, आपकी Income का वो इससा जो आप खर्च सकते हो, यह है आपका Personal Disposable Income का Concept, पूरे देश भर की Personal Disposable Income भी आप Find कर सकते हो, National Income Aggregates के साथ, Personal Income is the Sum of Factor Income, जो भी तुमने Income कमाई, अलग-अलग सोर्से से, Factor Income, Non-Factor Income, अलग-अलग तरीके से जो तुमने Income कमाई है, चाहे समान बेचकर, चाहे समान के लावा, Services बेचकर, तुमने जो पैसा कमाया है, जिसमें अभी तुमारा Tax नहीं कटा है, इंकम टैक्स है, तो Income Tax Act 1961 कहता है, कि अगर आप Assessor हो, आप Assessy हो, आपको Tax Pay करना है, आपकी ओपर Liability है, तो देना पड़ेगा वरना Penalty लगेगी, इसलिए Tax तो देना ही पड़ेगा, तो आपकी Personal Income में से, देश में के सारे लोगों की Total Personal Income में से, एक सो चालिस करोड लोगों की Personal Income में से, जो सरकार Tax काटती है, उसे Direct Tax कहते है, और Personal Income में से Tax कट गया, तो ये बन जाएगा Personal Disposable Income. How does that sound? Is it clear to all of you? I am 100% sure. शत्प्रतीशत मुझे उमीद है, आपको ये clear होगा, नहीं है, टेलिग्राम गुरूप दिया है, जो डाउट हो, पूछ लेना, कभी भी पूछ लेना. सर, Personal Disposable Income तो बता दिया, National Disposable Income क्या होता है? National Disposable Income है, हम Resident देखते हैं, कि आप भारत के Resident होने चाहिए, जैसे Example दे रहा हूँ, सब कुछ Example से समझेंगे, टाटा कंपनी पेड 1,000 रुपीज सालरी टू A, who is an Indian resident, इंडिया में रहते हैं, टाटा 1000 रुपे सालरी देती है, इसके लावा, A के पास गिफ्ट आता है, B से, B कौन है, उनका ही कोई जानकार है, रिलेटिव है, जो दुबई में रहता है, अब वो व्यक्ति दुबई में रहता है, इंडिया में तो रहता नहीं, तो इस केस में, इंडिया के लिए national income क्या होगी, इंडिया के लिए national income क्या होनी चाहिए, इस केस के अंदर 1,000 रुपीज और 500 रुपीज, दोनो national disposable income में आएगी, क्योंकि Indian को मिली है, लेबर बनके जो पैसा कमाएं आपने, लैंड से कमाएं गया पैसा, लोगों को कैपिटल, पूंजी देकर, ब्याज पर पैसा देकर, या प्रॉफिट कमाएं आपने बिजनेस करके, यह होता है फैक्टर इंकम, अच्छा, अगर आपको कोई गिफ्ट मिल जाए, डोनेशन मिल जाए, दान मिल जाए, तो वो नॉन फैक्टर इंकम की कैटेगरी में आता है, ऐसे ही कोई भी, अब एक ग्राफ के मादियम से समझा रहो, आप बशरते एक रेसिडेंट हो, रेसिडेंट का मतलब इंडिया के अंदर रहते हो, रहाईश हो आपकी, यू आर वाट, रेसिडे से मिले, आपको पैसा कहीं से भी मिले, आप एक रेसिडेंट हो, रेसिडेंट मतलब इंडिया में रहने वाले व्यक्ति, वो फैक्टर इंकम और नॉन फैक्टर इंकम, फैक्टर इंकम मतलब चार चीज़ें होती है, लैंड, लेबर, क्यापिटल, अंट्रिपनर्शिप, आ आपकी नॉन फैक्टर इंकम है, जो आपने इन चार इरियास से नहीं कमाही है, अपर आपके पैसा आया है, आपकी इंकम हुई है, उन सब का टोटल कर दो, और चाहें इंडिया से आया हो, और येंडिया की नैशनल इसपोजेबल इंकम का पार्ट माना जाता है, अगर आप domestic disposable income देखते तो इंडिया से ही generate किया गया पैसा यहाँ पे आता पर क्यूंकि आपका रिष्टेदार दुबई में है वो आपको पैसा भेज रहा है वो भी आपके देश की national disposable income में जुड़ेगा विकाज आप यह national level पर देख रहे हो चाए इंडिया के अंदर से आया हो चाहे इंडिया के बाहर से आया हो पैसा बस एक इंडियन को मिलना चाहिए यह important जानकारी आपको देखनी होगी पैसा किसको मिलना चाहिए इंडियन को मिलना चाहिए यह बात clear है सबको अच्छा last class में सब को याद है मैंने क्या पढ़ाए था लास्ट टॉपिक में मैंने आपको पढ़ाए था फैक्टर कोस्ट और मार्केट प्राइस इसके बारे में बात करने जा रहे हैं देखो एकॉनमिक्स में जब भी आप नाशनल इंकम को पढ़ते हो तो आप अलग-अलग टर्म्स में उन्हें रेपेजेंट कर सकते हो एक होता है factor cost, factor cost मतलब production cost, जैसे ये pen है, ये pen बनाने वाले को ये pen 100 रुपे का पड़ा, फिर उसने market में ये 400 रुपे का बेचा, 100 रुपे की उसको cost आई, उसकी factor cost है, market में वो जब बेचने आया इसे 400 रुपे का उसने बेचना चाहा, वो उसकी market price हो गई, जिसमें tax भी लग तो जब आप factor cost इस तरीके से देखते हो, factor cost का मतलब जिस cost पर आप अपना समान बेच रहे हो, अब factor cost market price की डिबेट में एक basic price का concept भी आता है, जो advanced level पर आपको advanced books में देखने मिलता है, अब सवाल उठता है सर ये basic price का मतलब क्या है, basic price is the value or the amount which the producer expects to receive from the consumer by selling one unit of product, मतलब एक customer को कितने में समान बेचा जा सकता है, वो आपका basic price है, अब समझो फरक क्या है, factor cost 100 रुपे का, 100 रुपीस, basic price 300 का हो सकता है, कि 100 रुपे का product बनने की cost थी, अब किसी ग्राहक को कितने में एचीज बेची जा सकती है, 300 में बेची जा सकती है, पर फिर इस पर tax भी तो जोड़ना पड़ेगा, और सरकार में अगर कोई subsidy दी है, तो subsidy भी माइनस करना होगा, अगर tax जोड़ दिया और subsidy माइनस कर दिया, तो ये market price बन जाता है, तो ये तीन अलग अलग दाम है, पहला दाम हो गया 100 रुपे, इसके अंदर जो plastic, जो labor की cost, सारी cost इसको बनाने की, व 200 रुपे आपका profit निकल जाए, उपर सरकार कहती है, इसके उपर tax भी देना पड़ेगा, मान लो tax मिला मिलू के सब कुछ करके 400 रुपे का market price आया, तो ये तीन अलग अलग आपको prices and cost देखनी होती है, national income में, national income इन तीनों में express किया रहा सकता है, अब मैं कह सकता हूँ, दे कोई logic बनता है, कि मैं सिर्फ देखू कितना product कितने का विका, कितने का आपको आपने sell किया है, बेबल कि मेरको market price देखना चाहिए, कि consumer को final product कितने का विका है, क्यों, क्योंकि हमारे देश के अंदर ऐसा नहीं है, कि direct consumer को बेचा जाता है, एक बात बता, आप सीधा factory से कर आते हो, नहीं न, किसानों से फल सब्जियां direct उनके खेतों से लेकर आते हो, अरे हो सकता है किसान आपसे 400 किलोमेटर दूर हो, प्याज उग रही है, महराश्टर में आप खा रहे हो या दिल्ली में बैठ के, directly उनसे थोड़ी ना लेकर आ रहे हो, आप किसी distributor से खरीद र जो भी cost बनने में लगी है, input cost, basic price वो cost जो कि एक seller expect करता है, market में बेचने पर उसको कितना पैसा मिल सकता है, और market price जैसे नाम इसका बता रहा है, market price वो price होता है, जितने पर आपके goods, आपकी commodities, public को sell की जा सकती है, including taxes and excluding subsidy, subsidy exclude क्यों होती है, पिछला class देखी है, नहीं देखी उसमें बताया था, देख लेना, telegram, पे link मिल जाएगा, go and watch it, I'm telling you, so what I am trying to explain again, again and again, that is, that whenever, जब भी आप ये तीन price खोशते हो, basic price का formula तब याद रखना, अब basic price का formula बताने जा रहा हो, please कान खोल के मेरी बात ध्यान से सुनिएगा, कि basic price का formula होता क्या है, अब basic price जब भी find out क basic price, factor cost से आप बड़े असानी से find out कर सकते हो, factor cost में, production taxes और production subsidy को include करना होता है, I'll give the same example, और बहुत basic language में बताऊँगा, सुनते रहना बस, थोड़ा मुश्किल लग सकता है, alright, मैंने गलती से अपना पैर मोल लिया, and it's paining, sorry, so, factor cost, factor cost में, production taxes, add कर दो, और production subsidy, add कर दो, सर्व, आप और complicate करते जा रहे हो, अब आपने ये दो concept और जोड़ दिया, इसका मतलब क्या है, production taxes, production subsidy, what is it, होते क्या है, आखिर कहना के चाहते हो, production taxes, production subsidy, वो taxes होते हैं, जो की, जो भी समान उगार, बना रहे हो आप, उसके volume से जुड़े हुए नहीं होते हैं, they are not related to production, they are independent, they are independent of production, they are independent of production, independent of production का मतलब है, कि तुम 10 unit बनाओ, तुम 100 unit बनाओ, तुम 1000 unit बनाओ, तुम 1,000,00,00 unit बनाओ, एक करोड, 10 करोड कितना भी बनाओ, तुम्हारे उपर tax, उस unit के basis पे नहीं लगेगा, बट सम अधर बेसे, जैसे land revenue, दो बीगा जमीन पर tax, जो registry value है, जो tax है, जो stamp duty है, वो देनी पड़ेगी आपको, उससे कितना भी तुम उस दो बीगा जमीन पर production करो, चाहे एक unit, 10 unit, 100 unit, लाख unit, उससे फरक नहीं पड़ेगा, तो जो land revenue, stamp duty, जो taxes जमीन के उपर देने देते हैं, दूसरी बार, production taxes के case में, land revenue stamp, registration fees, professional taxes, यह सब आपका, इससे जुड़े हुए हैं, जहाँ पर आप जमीन के उपर जो tax pay कर रहे हो, या सरकार क्या कहती है, कि तुम अपनी जमीन पर कुछ production कर रहे हो, दो बीगा जमीन है, तो मैं इसके लिए, हम बिजली फ्री दे देते हैं, हम पानी free देते हैं, या 2 रुपय यूनिट बिजली देते हैं, या 2 रुपय यूनिट पानी देते हैं, सरकार ने सस्ती बिजली सस्ता पानी दिया, इसे subsidy कहते हैं, factory owner को बोला, यह तो free में ले लो या ससते पे ले लो, अब आपको यह subsidy दी गई है, क्यों ताकि आपकी production cost कम आए सरकार इसको भी national income में जोड़ देगी तो कितनी बड़ी गलती हो जाएगी government से मतलब government इस जेब से निकाल के पैसा आपको दे रही है फिर उसी पैसे को दूसरी जेब में निकाल के डाल दे कोई sense है इस बात का इसलिए इसको हटा दिया जाता है कि subsidy को तो देखो ही मत ये national income का part नहीं है ये सरकार ने मदद करने दी थी ताकि आपको सस्ती चीज़े मिल सके consumers को सस्ते product मिल सके इसको हटा देते है taxes जोड लेते और subsidy खटा देते है तो these production taxes are independent of production कितने भी unit produce करो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता I expect that you have understood this concept सर फिर product taxes और product subsidy भी हमने पढ़ा है वो क्या होता है सर ये तो आपने बता दिया independent of per unit है independent है सर इसमें कोई फर्क ही नहीं पढ़ता it is independent totally ठीक है दूसरे case में जो product tax है वो क्या होता है या product subsidy क्या होता है product taxes and product subsidy they are dependent on the number of units you produce जैसे example GST product taxes तुम पे तुम एक unit बनाओगे एक unit पे 18% GST लगेगा 10 बनाओगे तो 10 के उपर 18% लगेगा 100 बनाओगे तो 100 units के उपर 18% लगेगा 1000 बनाओगे तो 1000 पे 18% लगेगा लाख बनाओगे तो लाख पे 18% GST लगेगा और whatever the rate of GST might be यहाँ पर तुम produce जितना कर रहे हो जितने unit कर रहे हो उतना तुम्हें tax देना है the more number of units you produce the more tax you have to pay because they are directly correlated they are directly correlated आपस में correlated है जितना produce करोगे उतना तुम्हें उतना ही हिसाब से तुम्हें tax देना पड़ेगा इन्हें product tax कहते है and they are dependent on the number of units you are producing कितना तुम produce कर रहे हो उसके उपर dependent होते हैं यह बात clear है सबको yes or no तो जितने units produce करोगे उतना तुम पर tax बनेगा इन्हें कहा जाता है product taxes clear है production taxes, product taxes अब यह पूरी कहानी क्यों बताई थी क्योंकि basic price कैसे निकालते हैं वो बताना था और अब तीनों के बीच का रिष्टा क्या कहलाया जाता है अब आप समझ गए हो गए basic price equals to factor cost plus production taxes production सुनना ध्यान से production taxes minus production subsidy यह question के form में बन सकता है कि basic price एक ऐसा price होता है जो exclude करता है जो exclude करता है production subsidies को और include करता है और include करता है product taxes को and is dependent on units produced गलत हो जाएगा independent है इस तरीके से UPSI घुमा देती है मैं micro economics से question पूच सकती है UPSI तो यहां से क्यों नहीं पूच सकती है मुझे एक reason बता दो इसको prepare ना करने का कोई आपके पास aspect है ही नहीं इसको prepare करना ही करना है और याद रखना ही रखना है ये बात याद रखिएगा अच्छा अब एक बात सुनो मैं इसी formula से basic price को इस्तमाल करके अगर मैं market price पर जाना चाहूं equals to market price वाओ मेरे पास एक combined formula बन गया मेरे पास क्या हुआ एक combined formula बन गया जहाँ पर मैंने basic price में product tax जोड़ दिया product subsidy डोल दिया और market price आ गया अगर अभी भी clear नहीं हुआ समझ नहीं आया तो एक और बार मैं लिख रहा हूँ same चीज let's see कि अब कैसे समझ नहीं आएगा एक और बार लिखता हूँ कि देखो ये बिचारा factor cost है इस factor cost में आप production tax जोड़ दोगे और production subsidies जोड़ दोगे तो क्या आ गया basic price अब उस basic price में product taxes जोड़ दोगे और product subsidy जोड़ दोगे तो क्या आ गया market price बन गया पूरा formula अब बताओ मुझे market price से factor cost में जाना है तो क्या add करू क्या add करू क्या minus करू ताकि ऐसा possible हो क्या add करू और क्या minus करू दो चीज़े add होंगी दो चीज़े minus होंगी मुझे ये बताओ क्या-क्या add करूंगा और क्या-क्या minus करूंगा ताकि factor cost आ सके ताकि factor cost आ सके बताइए बताइए क्या add करूं और क्या minus कर सको बहुत simple question है देखो ये product tax था यहां ले जाओ माइनस में चला गया पी आर टैक्स माइनस में चला गया यह प्रोडक्शन टैक्स यहां ले जाओ माइनस में चला गया प्रोडक्शन टैक्स माइनस यहां पर प्रोडक्शन सब्सिडी प्लस और प्रोडक्ट सब्सिडी भी प्लस होगा और प्रोडक्ट सब्स सो जाएंगे market price से सीधा factor cost पर आ जाओ गए अगर यह मुश्किल लग रहा है एक बार revise कर लेना बिल्कुल मुश्किल नहीं है बहुत basic maths है school level का maths है मुझे नहीं लगता है इतना मुश्किल लगेगा आपको यह ठीक है clear है yes or no yes or no तो बता दो आया ना clear है सब कोई inflation अब आप कहोगे सर जब मैं रमेश सिंग या economics की कोई बुक पढ़ रहा हूं तो उसमें आपके national income के topic के बाद तो रमेश सिंग मैं inflation है नहीं सर कोई और chapter है तो आप inflation पहले क्यों करा रहे हैं उसका एक reason है inflation बाकी साथ topics की नीव है जब तक यह topic complete नहीं होगा तब तक बाकी topics के साथ link करना काफी मुश्किल हो जाएगा तो जो illogical flow था रमेश सिंग या बाकी books का नितन सिंगानिया का वो मैंने ठीक कर दिया आपके लिए और जो next sequence में chapter होना चाहिए that is inflation वो आज शुरू हो रहा है थोड़ी आज आपको energy मेरी कम लग सकती है आज मेरी तबित खराब नहीं आए very high fever बट मैंने सोचा continuity maintain रहनी चाहिए sessions चलते रहने चाहिए और अगर मैं ही रुख गया तो फिर आप लोग भी रुख जाएंगे रुकना नहीं है आगे बढ़ना है किसी भी सूरत में किसी भी सीरत में शिरू करते हैं आज की class के साथ inflation की class inflation के जो lectures होने वाले है तीन total lecture होंगे आपके लिए important क्यों होंगे क्योंकि इस type के question आते हैं देखो पहला question स्क्रीन पर आपके सामने है ऐसा question past में आ चुका है इसका solution आपको हमारी classes में मिलेगा ऐसा question past में आ च चुका है inflationary effect क्या होता है वसका impact किस पर होता है यह आ चुका है इसी तरीके से आपको एक और question देखने मिलेगा inflation के बारे में यह मतलब कितने सारे question आप screen पर देख सकते हैं they have been asked in the past UPSC के द्वारा बार बार कई मौकों पर पूछे दा चुके है ऐसा question आ चुका है ठीक है फ do you agree that the Indian economy has recently experienced a V-shape curve, V-shape recovery curve, give reasons in support of an answer और मैं main answer writing practice भी आपको कराऊंगा हमारे इन sessions के मार्जियम से कोई आम इनसान रहा चलते हैं इनसान से पूछो कि यार महंगाई क्या होती है आपके इसाफ से वो कहेगा कि अगर मैं पिछले साल तक गे हूँ जो आटा पिसवाता हूँ गे हूँ लेता हूँ जो रोटी बनाने के लिए चाहिए वो अगर मैं 40 रुपीज पर केजी के इस आप से लेता था और आज वो 50 रुपीज पर केजी हो जाया तो ये महंगाई है इट एन एग्जामपल ओफ इंफलेशन और वो गलत नहीं कह रहा हूँ उसके लिए जो चीज उसको सबसे जादा यूज में लेनी है जो सबसे जादा इस्तमाल में लेनी है वही चीज मेहंग चीज़ों की तो एक चीज़ का नहीं inflation economy में general price level को देखता है general price level मतलब कई सारी चीज़ों के दाम को जो आप आम जिंदगी में जो आप आम तोर पर इस्तमाल करते हैं जैसे for example आटा, चावल, कपड़े, जूते ये सारी चीज़ें आपके normal commodities की list में आती है जिनका आप daily basis पर इस्तमाल करते हो जिनके दाम अगर बढ़ जाते है general price level अगर बढ़ जाता है तो आम जंता उसे afford नहीं कर पाती है तो inflation की definition क्या है फिर से बताता हूँ sustained increase in prices चीज़ों के दाम अगर बढ़ने लगे एक दो चीज़ों के नहीं general price level अगर बढ़ने लगे आम चीज़ों का दाम बढ़ने लगे तब जाके आप कहते हैं कि देखे अर्थवस्था में मुद्रास फिती बढ़ गई है inflation बढ़ गया है economy में ये बात please याद रहिएगा please इस चीज़ को याद रखिएगा अब आपको important चीज़ ये याद रखनी है definition हमें पता चल गई inflation की आम जिंदगी में किसी भी व्यक्ति को inflation impact करता है तो उसका economic reason क्या है economic reason है कि आपकी purchasing power काफी कम हो जाती है ये purchasing power क्या होता है इसे हम कहते हैं क्रय शक्ति किसी भी चीज़ को खरीदने की आपकी शमता purchasing power उसे कहते है अब जैसे example दूँ आप 50 रुपे पर किलो के हिसाब से एक महीने में 10 किलो आटा खरीदते थे और महीने का 500 रुपे खर्षते थे आटे के उपर अब आटा महंगा हो गया 50 रुपे किलो से उसका rate बढ़कर हो गया है इस टाइम पर 100 रुपे किलो तो आप उसी 500 रुपे के budget में कितना आटा खरीद पाओगे पहले के मुकाबले आप सिर्फ 5 किलो ग्राम खरीद पाओगे तो देखिए अब क्या हुआ उस 500 रुपे के note के अंदर जहां पर पहले आप 10 किलो आटा खरीद पाते थे अब मात पर 5 किलो आटा खरीद पा रहे हैं तो आपको पहले से कम value मिल रही है अपने पैसे के बदले अपनी currency के बदले जिसका मतलब है that the currency's value has reduced or decreased यह जो 500 रुपे का note है इसमें पहले आपको अगर 10 किलो के साब से गेहू मिल जाता था 10 kg गेहू मिलता था अब सिर्फ 5 kg मिल रहा है क्योंकि value इसकी कम हो गई है note की value कम हो गई है इसे कहते हैं purchasing power कम होना महेंगाई की वज़े से मुद्रा स्फिती की वज़े से ऐसी currency की value काफी कम हो जाती है inflation leads to inflation की वज़े से purchasing power of money reduces और यह prelims में question बन सकता है कि inflation की वज़े से purchasing power पे क्या impact आता है आपकी क्राय शक्ती या आपकी purchasing power कम हो जाती है यह बात याद रखनी है अगर inflation बढ़ता है तापकी purchasing power कम होती है inflation क्या था sustained increase in the general level of prices की लगातार निरंता रूप से सामान या चीजों के दाम बढ़ने लगे इसका उल्टा क्या होगा इसका उल्टा होगा deflation जहाँ पर prices कम होने लगेगे inflation में price बढ़ रहे हैं उपर की हो जा रहे है और जिसमें एक चीज नहीं आती इसमें जो भी daily life में आप use कर सकते हो जैसे fuel जैसे fruits, vegetables आपके खाने पीने की चीज़े हैं जैसे जो आप कपड़े पहनते हो electronics, mobile recharge, internet का खर्चा विजली पानी का खर्चा ये सब महेंगे होने लगती हैं इनको आप कहते हैं inflation, inflation का उल्टा मैंने बताया inflation का reverse होता है deflation जहां पर चीजों के दाम इसी तरीके से कम होने लगते हैं जैसे अगर मैं example दूँ कि 10 रुपे की कोई चीज 8 की हो जाए फिर वो 7 की हो जाए, फिर वो 6 की हो जाए क्या हो रहा है there is a decreasing trend in price चीजों के दाम कम हो रहे हैं तो इसे deflation कहेंगे चीजों के दाम बढ़ेंगे 10 की कोई चीज 11 की हो जाए, 15 की हो जाए, 20 की हो जाए तो ये price बढ़ रहे हैं और इसका reverse है deflation inflation में purchasing power कम होती है deflation में purchasing power बढ़ जाती है कैसे, समझो पहले क्या करता था, मैं बजार जाता था 50 रुपे किलो के हिसाब से मुझे 10 किलो आटा मिल जाता था 500 रुपे के इस note का इस्तमाल करके अब मैं बजार जाता हूँ, मुझे 25 रुपे किलो आटा मिल रहा है और उसी 500 रुपे में अब मैं 20 किलो आटा खरीद पा रहा हूँ, क्यों? क्योंकि चीजों के दाम कम हो गए है, तो मतलब जब चीजों के दाम कम होते हैं, जब deflation होता है, तब आप जाधा quantity खरीद सकते हो, तो क्या मैं यह कह सकता हूँ कि purchasing power बढ़ गई है, कि पहला यह note मैं दिखाता था, दुकान वाले को दिखाता था कि यह लो, तो मुझे वो 10 किलो आटा देते थे, आज वो मुझे 20 किलो आटा दे रहे हैं, तो deflation की वज़े से क्या purchasing power बढ़ी, येस, of course purchasing power बढ़ी है, ये बात आपको याज रखनी है, आगे चलें, अगले topic पर चलें, तो deflation, inflation दोनों का मतलब समझ आ अब ये inflation बढ़ता है, तो किस कारण की वज़े से, पहला कारण है demand pull inflation, दूसरा कारण है cost push inflation, और तीसरा कारण है built in या systemic inflation, इंडिया में systematically, systemic तौर पे महंगाई है, बट आम तौर पे हमारे देश के अंदर cost push inflation भी देखने मिलता है, कभी कभा demand pull inflation भी देखने मिलता है, अब ये technical word है, इनको असान करते हैं, क्योंकि I whatever I teach, I make things simplify for all of you, I make things simple for all of you, अब जैसे एक बात समझो, हर चीज की cost बढ़ने लगती है, दाम बढ़ने लगता है, आखिरकार ये cost push या demand pull inflation होता क्या है, करके बात करें, सबसे पहली बात, तो इसके बाद हम CPI, WPI के बारें बात करें सबसे पहली बात, cost push या demand pull inflation क्या होता है, बहुत आसान शब्दों में आपको समझना है, cost push, जब चीजों के दाम बढ़ जाते हैं, cost push inflation, उसे कहते हैं, क्या होता है, जब चीजों के दाम बढ़ जाते हैं, जैसे for example, अब तक कोई चीज 100 रुपी के आती थी, पर अब से वो 120 20 रुपी की मिल रही है, उसके दाम 20 रुपी एक्स्टा बढ़ गए, 100 plus 20 equals to 120 रुपी, अब वो चीज कितने की हो गई है, 120 रुपी की हो गई है, क्यों, क्योंकि costly हो गई है, अब किस reason की वेसे हो सकती है, हो सकता है, raw material की cost बढ़ जाए, अब मान लो तुमारे पास steel आता है, steel ही महंगा आ रहा है, अब मान लो तुमारे पास fuel आता है, एराक से, साओधी अरेबिया से, रश्या से तेल खरीदते हो, महंगा मिलने लगे, वहाँ तो अचानक से wars शुरू हो जाती है, हमारी economy पर impact आ जाता है, तो raw material की cost, fuel cost बढ़ सकती है, या wages, labor जो तनख़ा मांगते ह strike path, कि हम तब तक काम नहीं करेंगे, जब तक आप हमारी तनखा नहीं बढ़ा होगे, अब उनको बढ़ा के salary देनी पड़ेगी, या हो सकता है, government taxes बढ़ा दे, जिस वज़े से, अब पहले सिर्फ 8%, मान लीजे 8% tax लगता था, अब 18% tax लग रहा है, या कल जाके 28 भी लग सक बढ़ेगी, तो मतलब cost push inflation, ऐसे cases में आप कहते हैं, कि जब चीजों के दाम बढ़ने लगते हैं, जब अगर मैं economic term यूज करूं यहाँ पर, factor cost या input cost बढ़ जाती है, raw material की cost, जो कच्चा माल इस्तमाल करते हो, महंगा हो गया, तो समान महंगा बिकेगा, अब टमाटर 500 रु महंगा होगा, या तो उसकी quantity कम कहोगी, या तो वो price बढ़ा के बेचेंगे, पर कोई अपनी जेब से पैसा नहीं waste करेगा आपके लिए, तो जो reason है जिस वज़े से price बढ़ा, वो है महंगाई बढ़ने की वज़े से, महंगाई क्यों बढ़ी, क्यूंकि cost बढ़ गई थी, production cost बढ़ गई थी, अगर आपको याद होगा, अपने पिछली classes में Keynesian School of Thought पढ़ा है, John Maynard Keynes की economic thought पढ़े हैं, अगर आपको याद होगा, पढ़ा है अपने मेरे साथ, नहीं पढ़ा तो previous lecture की playlist पढ़ी है, पूरी वीडियो देख लो, starting से, हापसे कोई पैसा नहीं ले रहा जैसे मैं example देता हूँ, आप मैसे जो सरकारी नौकरी कर रहे हैं, या आपके मम्मी, पापा, भाई, बहन कभी government job में रहे हैं, तो आपको ये पता होगा कि एक seventh pay commission नाम का commission है, आयोग है, वेतन आयोग, वो ना government officers की salary बढ़ाया था, कई साल पहले आया था, जिससे government officers की salary बढ पहले नाया था, क्यों, क्योंकि लोगों की तनक्वा बढ़े, पर अगर तनक्वा एक limit से ज़्यादा बढ़ा दी, तो महँगाई अचानक से बढ़ने लगेगी, क्योंकि लोगों के आपास और पैसा आने लगेगा, मान लीजे, अभी तक मेरे पास पैसा कम था, अभी तक मेरे पास जादा quantity of money नहीं होता था, मेरे पास सिर्फ ये 10 रुपीज का नोट था, मैं जादा खर्चक नहीं कर सकता, क्योंकि 10 रुपे में जो चीजे आती है, सिर्फ वही अफोर्ड कर पाऊंगा, इसके ओपर कुछ अफोर्ड नहीं कर पाऊंगा, पर आज मेरे पास आग मैंने इसको लोन पर लिया वट मेरे पास money आ गया है, इसी बात पर inflation के topic से जुड़ी वे एक line मैं आपको कहना चाता हूँ, inflation का मतलब है too much money, सुनना ध्यान से, too much money, chasing too few goods, chasing too few goods, एक और example समझाता हूँ, की इसका मतलब क्या है, मान लीजिए, आपके पास एक समान है बेचने के लिए हो सकता है कि mobile device है, जिसको आप 10,000 का बेचना चाते हो, A आता है, A कहता है कि 10,000 का बेचना चाते हो, मैं 10,000 में खरीद लूगा, B कहता है कि तुम 10,000 में बेचना चाते हो, मैं 12,000 रुपे देकर खरीद लूगा, C कहता है कि मैं 15,000 रुपे देकर खरीद लूगा, म B को बेचोगे C को बेचोगे A कह रहा है अरे मेरे को बहुत ज़्यार है मुझे दे दो बी कह रहा है मेरे को भी बहुत ज़्यार है मुझे दे दो सस्ते से सस्ता मिलेगा वहीं से खरीदो इसी लिए ये सेलर्ज और बायर्ज जब आपस में टकराते हैं जहां पर बायर तैयार हैं कुछ भी देकर खरीदने के लिए उस वज़े से उस रीजन की वैसे महंगाई बढ़ती है जैसे अभी फिलाल टमाटर के दाम देखो टमाटर इतना ज़ादा टमेटो इस सो expensive इतना ज़ादा महंगा ओ गया क्यों कि बारिश से जो उसकी फसलती वो खराब हो गए अब quantity है इतनी नॉर्मल इतनी quantity होती थी अभी इतनी है पर खरीदार है इतने और लोग कह रहे हैं कि यार देखो टमाटर खाने की आदत है वो आदत तो चोड़ेंगे नहीं, 100 रुपे से 1.500 का हो गया, 200 का हो गया, खरीदेंगे फिर भी, 200 रुपे के लोगे भी खरीदेंगे, खरीदने वाला तो उतने भी खरीदेगा ना, अब जिनके रेस्टोरेंट चल रहे हैं, कल से वो टमाटर थोड़ने डालना बन कर देंगे सबजियों के अंदर, कि बिना टमाटर की सबजी खाओ, ऐसा थोड़ी नहीं, उनको तो फिर भी खर्चना पड़े गई, तो आप समझ पा रहे होंगे, लोग कुछ भी पैसा देके खरीदने तयार होंगे, एक और एक्जामपल देता हूँ, कोबिड के टाइम पर याद है, मास्क बहुत महेंगे हो गए थे, एमफो, टेरेसिन, ड्रग, दवाई आती थी, वो बड़ी महेंगी हो गई थी, आपको याद होगा, ऑक्सीजन खरीदना बड़ा महेंगा हो गया था, ऑस्पिटल में बेड नहीं बचे थे, रिष्टदारों का इलाज करा पाना बड़ा मुश्किल हो गया था, मतलब इन सारे केसिज में आपको एक्जामपल मिला है, कि कैसे, चीजों के दाम अचानक से बढ़े उस वज़े से, महेंगाई बढ़ गए उसे, अल्टिमेटली कंस्यूमर्स को ग्रहकों को जादा पैसा देना पड़ा, तो कॉस्ट पुश इन्फलेशन जो महेंगाई बढ़ने का पहला टाइप है, इसमें raw material, इसमें जो इस्तमाल होने वाली चीज़े हैं, जो किसी product में इस्तमाल होती है, जैसे गाड़ी गाड़ी बना रहे हैं, जो गाड़ी पांचलाग रुपे की आती थी, आज वो सातलाग रुपे की हो गई है, क्यों? क्योंकि उसमें semi conductor chipset जो डलता है, वो महंगा हो गया, उसमें जो steel पढ़ता है, वो महंगा हो गया, उसमें जो plastic लगता है, वो महंगा हो गया, और महंगा ही बढ़ने की वैसे चीज़ों के दाम बढ़े, इसलिए जॉन मेनाड कीन्ज ने सजेस्ट किया कि सरकार की जिम्मेदारी है, कि प्राइस को एक limit से ज़्यादा बढ़ने ना दे, लोगों की income को एक limit से ज़्यादा बढ़ने ना दे, इसको regularly चेक करते रहे और कोशिश करे कि लोगों को मना सकें, कि एक limit से ज़्यादा खर्चा मत करो वरना economy में महंगाई बढ़ने लगेगी, और इसका impact सबसे ज़्यादा अमीरों पे होगा या गरीबों पे होगा, अरे गरीबों पे होगा, क्योंकि वो अपनी ज़रूरत है पूरी नहीं कर पाएंगे, ठीक है न, तो जो cost push inflation है वो इन reasons की वैसे होता है, जिसमें एक मैंने बताया raw material महंगा हो जाना, fuel महंगा हो जाना, जैसे तेल के दाम बढ़ते हैं तो सबजिया महंगी हो जाती है, क्यों तेल डालके थोड़ी ना सबजी हुगाते हो, अरे तेल मतलब petrol diesel, सबसे पहले तो अब inflation को नापना होता है, महंगाई को नापना होता है, तो दो तरीके हैं नापने के, जैसे अगर आपको किसी को कितना बुखार हुआ है, किसी को कितना fever हुआ है, नापना है, तो आप Fahrenheit में भी, आप Celsius में भी, दोनों में measure कर सकते हो, temperature को, इसी तरीके से, आप हमारे देश में महंगाई कितनी है, inflation कितना है, दो method से, दो रास्तों से, दो तरीके से नाप सकते हो, एक है WPI, Wholesale Price Index, और एक है CPI, Consumer Price Index, दोनों में फरक क्या है, इसको समझाने से पहले, इस image को देखिए, ये खेत है, खेत के अंदर उपता है गेहू, उसी गेहू को एक wholesaler खरीद देता है, मान लिजे गाउं है, गाउं के अंदर 20 लोग है, उन सारे किसानों से जा जा कर, एक wholesaler, wholesaler मतलब थोक व्यापारी, जो बल्क में कोई चीज खरीदता है, wholesaler जब कोई चीज बल्क में खरीदता है, let's say, पिछले साल तक, वो गेहू 20 रुपे किलो खरीदता था, इस साल 22 रुपे किलो, गेहू का price हो चुका है, 22 रुपीज केजी, गेहू का price हो चुका है, और क्यूंकि दाम बढ़ गए हैं, और वो भी wholesaler के level पर, तो यह किस तरीके से नापोगे, wholesale price index के तरीके से नापोगे, index का मतलब है, index का मतलब है, एक तरीका जिसके माध्यम से, आप कोई data represent करते हो, price index का मतलब है, कि चीज के दाम का, कि कोई चीज कितने दाम की है, क्या rate है, क्या price है, उसको आप represent कर रहे हो, और wholesale price index, wholesaler के level पर, थोक व्यापारी के, जो बल्क में कोई चीज खरीता है, उसके level पर, कोई चीज किस rate की पढ़ रही है, और महंगाई बढ़ी, के नहीं बढ़ी, जैसे अगर, लास्ट येर कोई चीज 20 की थी है, इस साल 22 की हो गई, तो साफ दिख रहा है, 10% से, महंगाई बढ़ गई है, 10% से, inflation has increased, at the wholesaler level, तो जब आप wholesaler के level पर, महंगाई ट्रैक करते हो, आप wholesale price index देखते हो, पर वही wholesaler, अपनी factory में, उस गेऊं को पीसेगा, आटे में pack करेगा, आटे के packet में, आपने आशिरवाद, शक्ति भोग, silver coin, अलग-अलग company के आटा देखे होंगे, आटे के packet आते हैं, वो sell किये जाते हैं, वो बेचे जाते हैं, अलग-अलग retailers को, और उन retailer या किराने की दुकान से, आप खरीद के लाते हो, अपने घर में इस्तमाल के लिए, as a consumer, yes or no, ऐसा होता है के नहीं होता, और क्योंकि as a consumer, आप उसे खरीदते हो, तो आपके level पर भी तो महंगाई नापने की जरूरत है, let's say, last year तक आपको 40 रुपे किलो आटा मिलता था, इस बारी आपको 48 रुपीज किलो मिल रहा है, मतलब पिछले साल से कितनी महंगाई बढ़ गई, 20% inflation increase हुआ है, at the consumer level, ग्राहक के स्तर पर, 20% से महंगाई बढ़ी है, जो चीज 40 की थी आज, वो 48 की आ गई, अरे आपके घर में आटा है, किसी चक्की में पिस्ता होगा, उस चक्की को गेहूं डिस्ट्रिब्यूट करने वाला, कोई तो होलसेलर होता होगा, जो बल्क में 1000 तन, 2000 तन, 3000 तन, गेहूं देता होगा, तो उस होलसेलर के लेवल पर महंगाई नापते हो, हमारे गृहकों के लेवल पर महंगाई नापते हो, तो consumer price index है, ये बात याद रखनी है, ये दो सूचकांक होते हैं हिंदी मैं बोलू तो, ठोक मूल्य सूचकांक, wholesale price index और उपभोकता मूल्य सूचकांक, I think this is clear to you, फोड़ा इनके बारे में, historical data और कुछ important facts जो आपके exam में पूछे दा सकते हैं क्योंकि मुझे पूरी उम्मीद है wholesale price index पर एक question बनेगा, WPI पर एक question बनेगा, पहला सवाल बन सकता है, WPI India के अंदर पहली बार कौन से year में publish हुआ था, क्या ये अंग्रेजों से पहले publish हुआ था, yes, 1942 में पहली बार wholesale price index का data इंडिया में publish किया गया था, अच्छा, ठीक है, 1942 में पहली बार किया था, अंग्रेजों के टाइम पर, अभी फिलाल, wholesale price index का data कौन इखटा करता है, इंग्लिश में बोलू तो, who compiles the data, and ultimately किस के दोरा, कौन से office, कौन से department के दोरा, सरकार के release किया जाता है ये data, इस question का answer होग Office of Economic Advisor, OEA, आर्थिक सलाकार का दफ्तर, कौन से मंत्राले में आता है, is it Ministry of Finance, no, is it Ministry of Statistics and Program Implementation, no, is it Ministry of Commerce, yes, वानिज्य एवम उद्ध्योग मंत्राले, Ministry of Commerce and Industry, उनके तहते एक department आता है, Department for the Promotion of Internal Trade, अंद्रूनी व्यापार से संबंदिच जो सरकार का विभाग है, ये विभाग कौन से मंत्राले में आता है, MCI के अंदर, Ministry of Corporate Affairs, नहीं, Ministry of Industry and Ministry of Commerce, वानिज्य एवम उद्ध्योग मंत्राले, लोग ना गलती से सोचते हैं, Ministry of Commerce and Industry, Ministry of Company, Ministry of Company Affairs अलग है, जी, ये प्रिलिम्स में गलती मत कर देना, statement में लिखकर दे देंगे, Ministry of Commerce, और आप गलत कर दोगे, अच्छा, ये कैसे, डेटा कैसे निकाला जाता है, देखो, इस महीने, पिछले महीने के मुकाबले, चीजों के प्राइस कितने बड़े हैं, उसका डेटा दिया जाता है, और ये डेटा रिलीस किया जाता है, चौदा तारिक तक अगले महीने की, नेक्स्ट मंत की, जैसे मैं एक्जामपल आपको बताऊ, अभी फिलाल जुलाई चल रहा है, जुलाई में कितना होलसेल प्राइस इंडेक्स था, इसका डेटा, अगस्ट की चौदा तारीक, याप तो चौदा पंदरा की तो चलो रखी है, और कौन रिलीज कर रहा है, कौन पब्लिश कर रहा है, इट इस ओफिस ओफ एकॉनमिक अड्वाइजर, डेपार्टमेंट फॉर दी प्रमोशन अफ इंडस्ट्री और इंटर्नल ट्रेड मिनिस्ट्री ओफ कॉमर्स और इंडस्ट्री, अज सरकार को कैसे पता, कित सरकार जाकर डेटा इखटा करती है, हर महीने के 10 हफ़ते के बाद, क्योंकि एक बात समझो, जुलाई का डेटा अगस्त में आ रहा है, 14 तारिक तक, वो होता है, प्रोविजनल डेटा या टेंपररी डेटा, फाइनल डेटा आता है, उस महीने के खतम होने के 10 हफ़ते के बा 10 weeks के बाद, 10 हफ़ते के बाद, ये बात याद रखोगे, ये आपके exam में सवाल के तोर पे पूछा जा सकता है, प्लीज रिमेंबर दिस, मैं पूरा शोर हूँ, इस पर UPAC सवाल पूछ सकती है, wholesale price index के basis पर, अब भारत सरकार ने 2012 में committee बनाई, उसका नाम था सौमित्र कौन से year के अंदर, 2012 के अंदर committee बनाई गए थी, क्यों मनाई गए थी पता है, ये हमारा WPI निकालने का तरीका काफी पुराना हो गया, काफी time से हम इसी को follow कर रहे हैं, इसको थोड़ा reform करना चाहिए, इस methodology में थोड़ा change करना चाहिए, इन्होंने कहा कि धरूरत है तो होना ही चाहिए, change is the only constant, जहां पर कितने चीजों के दाम को, price को market में हम survey करते हैं, जैसे for example, bulk level पर, थोक level पर, गेहू का rate क्या है, चावल का rate क्या है, दालों का rate क्या है, चीनी का rate क्या है, इन सब चीजों को bulk level पर देखते हो, अब आज का लोगों की, जो lifestyle है, change होती जा है, तो commodities जो हम पहले इस्तमाल करते थे, आज इस्तमाल कर रहे है, उसमें change आ गया है, अरे 10 साल में इतना बदलाव आ गया है, इसलिए commodities कौन सी होनी चाहिए, कौन से चीजों के दामों को, goods को, उनके prices को आप follow करोगे, और देखो के महंगाई बड़ी के नहीं बड़ी, वो कौन सी चीजें होनी चाहिए, ये देखा जाता है, अब हम पैसा, खर्चा, हर चीज पर एक तरीके से करते हैं, नहीं, मुझे लगता है हम लोग खाने पीने पर जादा खर्चा करते हैं, उसके इलावा हम बाकी चीजों पर, कपड़ों पर, अब डेली कपड़े खरीदते ह मिन्तरा से कुछ लोग डेली खरीदते हैं, मैं उनकी बात नहीं कर रहा हूं, आमिजोन मिन्तरा के जो शॉपहॉलिक पीपल हैं, उनकी बात नहीं कर रहा हूं, आयम टॉकिंग अबाउट दोज, नॉर्मल लाइक मी, दे डोंट बाई क्लोज देली, हम लोग रोज तो खप आटे डाल पर खर्च रहे हो, तो आप हो सकता है बाकी प्रोडक्स को खरीदने के लिए कुछ अलग अमाउंट खर्च रहे हो, 2000, 1000, 500, 300, 700, अरे 10,000 भी खर्च सकते हो खर्चने के लिए, तो मतब अलग-अलग चीजों पर अलग-अलग पैसा खर्चते हो, है ना, 2012 में बना और उनका वेट, वेट मतलब कितना वेटेज, कितनी वैल्यू दी जा रही है, फूड आइटम्स को जादा वैल्यू दी जा रही है, यह चेंज होते रहना चाहिए, इन्हों ने चेंज किया, 2004, 2005 का हम बेस मानते थे, उसको चेंज करके 2011, 2012 में लेकर रहा है, बेस क्या होता ह है, when you want to compare something, you need something to compare with, आप, अब मेरा वजन, आप नापना चाहते हो, आपने कहा 100 kg, अब आपको कैसे पता कि यह कम है, जादा है, आप एक healthy व्यक्ति का वेट देखोगे, लेट से हो सकता है, उनका वेट 80 kg, और तब आप बोलोगे सर, आपका तो 20 kg ओवरवेट है, है ना, comparison क आप लिए कोई तो data चाहिए था, इसके इलावा, आप कह सकते हो कि लिए कि इंसान को, healthy इंसान को दिन का 200 ऐलरी खाना खाना चाहिए, और कोई अगर 1200 कैलरी खा रहे है, तब ही तो आप कह सकते हो कि देखो तुम तो 1000 कैलरी कम खा रहे हो, तो एक base होना चाहिए, जिससे से compare करने के लिए कोई base create करती है कोई किसी base से compare करती है अब आज 2023 में जुलाई के महीने में wholesale level पर महंगाई बड़ी है नहीं बड़ी मुझे compare चाटना है मैं क्या करूँगा मैं 2011-12 के data से compare करूँगा कि तब से लेकर आज कितनी महंगाई बड़ चुकी है मैं पिछले महीने के data से compare करूँगा जिससे मुझे पता चलेगा कि पिछले महीने के मुकाबले मेरी कितनी महंगाई बड़ी है या पिछले साल 2022 के जुलाई को 2023 के जुलाई से compare करूँगा कि तब से लेकर अब तक महंगाई कितनी बड़ वह करूंगा यह बात याद रखेगा कि अब ज़रा समझिये ध्यान से सुनीगा मेरी मैं आफ सब के message देख पार हूं मेरी बात ध्यान से अब जब हम इन तरीके से इन रास्तों से base year compare करते हैं वे से data compare करते हैं तो हमारे पास यह जानकारी आपाती है, कि आखिरकार किसी देश में महेंगाई बड़ी है, कितनी बड़ी है, हो सकता है, कोविड टाइम पर बहुत महेंगाई हो, आज कम हो गई है, तो 2011-2012 एक स्टेबल एयर है, जिसको बेस एयर कहेंगे, स्टेबल मतलब उस साल जादा चीजों के दाम अचानक से उपर नहीं बड़े थे, अचानक से कम भी नहीं हुए थे, इसलिए कमपैरिजन असान हो जाता है, तो 2012 में जो सौमित्र चौधरी कॉमिटी सरकार ने बनाई थी न, उसन 2011-12 के डेटा से सरकार कमपैर करने लगी, महंगाई वो भी बल्क, वो भी थोक, वो भी होलसेलर के लेवल पर, ये बार ध्यान रखेगा, अच्छा, होलसेल प्राइस इंडेक्स के अंदर, आज हम फिलाल देखते हैं, तो क्या देखते हैं, what do we review in WPI, हम तीन चीज़ा देख पहली, आपकी WPI लिस्ट के अंदर, चीज़ें आती हैं, प्राइमरी आर्टिकल्स, खाने पीने की चीज़ें, इसमें क्या आता है, food, ठीक है न, food, food, fruits, vegetables, उनके दाम कितने बने, fruits, vegetables के, ये आता है, प्राइमरी आर्टिकल में, अब जो पुराना 2045 का base year था, जब WPI calculate करते थे, 2045 के base year में, और आज 2011-12 के base year में, हम महंगाई calculate करते हैं, प्राइमरी आर्टिकल्स की, तो टोटल 100% में से, टोटल 100% में से, प्राइमरी आर्टिकल्स को पहले वजन दिया जाता था, वेटेश दियाता था, 20.12%, 20.12%, और आज दिया जाता है, 0.5% जादा, 22.62%, अब ये दो अलग-अलग डेटा क्या हैं, मैं समझाता हूँ, देखो, WPI का डेटा, compare करते थे, हम base year थे, दो 1245 का base year था, उसमें primary articles, मतलब अगर 100 article, हम 100 चीज़ें देख रहे हैं, उसमें से, जो वेटेज थी, primary article के पास, वो थी 20 20.12%, पर तब से लेकर अब तक जमाना बदल गया, चीज़ें बदल गई, आपकी primary articles का weightage भी बढ़ गया, 22.62%, अब हम देखते हैं, और उसका एक basic reason यही है, कि हमें महंगाई बहुत accurately नापनी है, और एक normal इंसान अपनी pocket से कितना पैसा खर्चा है, वो उसका एक fixed percentage हमने estimate कर लिए है, आप कोई जादा करता होगा, कोई कम करता होगा, बट हमें compare करना है ना कि महंगाई बढ़ी के नहीं बढ़ी, तो fixed data चाहिए होता है, ऐसे ही fuel और power पर, fuel, fuel, इंधन, petrol, diesel जो आप बढ़वाते हो, कोईला खरीते हैं अगर कुछ लोग, बिजली के लिए, तो पहले इसकी weightage जादा थी, 14.91% होती थी, और यही weightage आपकी कम होकर 13.51% आ गई, latest data के हिसाब से, 13.15% आ गई, latest data के हिसाब से, मतलब fuel and power की weightage हलकी सी घटा दी, 1% के करीब कम कर दिये, कम कर दिये, घटा दिये, क्योंकि अगर हम मान रहे हैं कि आप 100 रोपे खर्षते हैं, तो पहले अगर fuel and power पर उसमें से 14.9% खर्षते थे तो आप सिर्थ 13.15% खर्षते हो, यह हम assume कर रहे हैं, और यह fixed रहता है हर साल, ताकि accurate data है, सही data है, तीसरी चीज़ WPI के basket में, क्योंकि एक चीज़ का दाम नही करते हैं, विजली का बिल, पानी का बिल, पेट्रोल, डीजल, खाने पीने की चीज़ हैं, कपडे जो आप पहनते हो, chemicals, शुगर, चीनी, vegetable oil, कागस, यह सारी चीज़ है, आपकी इस लिस्ट में आती है, जो wholesale level पर प्रडियूस होती हैं, पर क्या उनके दाम बड़े हैं, पा जिस पर question मन सकता है, वो है, manufactured products, manufactured products, 64.97% सबसे जाधा इसको weightage मिली है, manufactured products को, जैसे आप चाय में चीनी डालते हो, वो कच्ची चीनी तो नहीं है, किसी sugar mill में manufacture होई है, तो वो इस list में आता है, आप अपने घर में जो refined oil होता है, उसमें खाना बनाते हो, वो भी एक refined product है, तो बस मैं यही तो समझाने की कोशिश कर रहा हूँ आप सबको, कि इन सब के weightage को देखा जाता है, total 100% देखा जाता है, कि wholesale price index के साब से पिछले बार से अब महंगाई बढ़ी है के नहीं बढ़ी है, पहले हम 2045 का weightage देखते थे, अब हम 2011-12 का देख रहे हैं, latest data 2011-12 का है, इसक भी सुधारना है आने वाले कुछ टाइम में, यह WPI के अंतरगत देखा जाता है, और data भी regularly update होता रहता है, यह 3 sectors हमारी economy के primary fuel on manufactured products WPI में देखे जाते हैं, अब prelims में question क्या बनेगा, प्रिलिम्स में question बनेगा के primary article fuel और consumer products इस list में आते हैं, ना जीना manufactured product लिखा है, तो यह question बन सकता है, question बनेगा goods और services दोनों के दाम देखे जाते हैं, ना जीना goods के दाम देखे जाते हैं, services के आज भी नहीं देखे जाते हैं, और यह prelims में पहले पूछा जा चुका है, अब जीना यह भी गलत है, weight बढ़ा था primary articles का, manufactured का और fuel का कम हुआ है, इन पर सवाल बन सकता है, और मैं guarantee दे रहा हूं कि अगर एक question आया है WPI पर, एक और question आने वाले time में पूछा जा सकता है, अब इसी से जुड़ा हुआ एक और topic, WPI का भी आपका food index आने लगा है, food, food, WPI में जो हमारा सबसे important खर्चा है, WPI wholesale, food price index आने लगा है, food price index, WPI food price index किसकी बात करता है, WPI food price index की बात करता है कि खाने पीने की चीज़ों के दाम कितने बढ़ गए हैं, जैसे पहले 676 items आप देखते थे, 2004-05 में, आज आप देखते हो, ये कुछ बढ़ गया है, कितना हो गया है, 697 हो गया है, 2011-12 के data के साब से, इसमें कितने food items है, उनको यहां अलग से लिखो, दिक्कत यह है, कि food item primary articles की list में भी हो सकते हैं, और manufactured products की list में भी हो सकते हैं, जैसे आटा हो गया, वो primary article में गया, चीनी हो गई, वो आपकी, अगर manufactured नहीं है, तो primary article में चली गई, पर अगर जो packet वाला आटा खरीते हो, वो manufactured में चला गया, packet वाली चीनी manufactured में चली गई, जो भी food item आप raw खरीद रहे हो ना, जैसे fruits and vegetables, वो यहां पर primary article की list में आएगी, और जो packet में बंद है, manufactured है, factory में गई है वो manufactured की list में आएगी, तो इन दोनों list से आपने क्या किया, food वाले सारे items को इकटा कर दिया, अब total 100% में से food items की weightage कितनी है, 24.38% है, और question बन सकता है कि 1 4th weightage food items की है, जो की सही होगा, लगबग 1 4th weightage food items की है, और यह सवाल बन सकता है, अब तब आप कहोगा, रे सर, आपने बताया था, और यह सही निकला, आई ही बात समझ मैं, और जब आप इन दोनों को एक साथ देखते हो, WPI और WFPI, food price index, तब पता चलता है कि कितनी महंगाई wholesale level पर है हमारे देश में, तो 697 items में से, जो food items थे, उनको अलग कर दिया, लगबग 25%, लगबग 1 4th था, उसका, उस level पर देख रहे हो कि inflation कितना बड़ा है, food items के level पर at the level of producer, इसको use किया जाता है, और यह कब से बनाया जा रहा है, Ministry of Commerce and Industry, Department for the Promotion of Internal Trade के द्वारा, 2017 से बनाया जा रहा है, question बन सकता है कि recently start हो है, ना जी, 6 साल हो गए इसको, इस पर प्रिलिम्स में question बन सकता है, यह बात ध्यान रखिएगा, अब सरकार ने recently, 2019 में एक working group बनाये था, WPI के revision के लिए, कि WPI में change होना चाहिए, WPI में बदलाव होना चाहिए, काफी टाइम से, same ही methodology को हम follow कर रहे हैं, 2019 के अंदर, प्रोफेसर रमेश चंद जो की कौन है, नीती आयोग के, प्रोफेसर रमेश चंद कौन है, एक working group बनाये गया, WPI की methodology को revise करने के लिए, ने member of नीती आयोग, इन्होंने कहा, base year 2011-12 बहुत पुराना हो गया है, हमारे लिए सबसे stable base year अगर फिलाल है, तो वो है 2017-18 का, इसमें update कर दो, जिसकी गुंजाईश है कि आने वाले कुछ दिनों में, आप इसे 2017-18 में update होते वे देखोगे भी, कोई बड़ी बात निया, कुछ दिन में हो जाएगा, और base year ऐसे revise करना, यह normally, periodically होता रहता है, समय समय पर होता रहता है, जी, बहुत simple, बहुत normal चीज है, last 2011-12 base year decide गया था, अब 2017 कर देंगे, current base year, ठीक है न, कर दिया जाएगा, last revision, को change कर दिया जाएगा, अ अब इनकी recommendation यही थी, कि 2017-18 को base year बनाओ, नया base year बनाओ, इसके अलावा, आपको इन तीनों की average निकाल कर एक नई series बनानी चाहिए, कि आज के time में कौन सी कौन सी commodities लोग इस्तमाल कर रहे हैं, दस साल में भी बड़ा बदलाव आ गया है, डेटा collect करने के नए source इखटे करो, तो कहां हो पुराने तरीकों से डेटा इखट्या करते रहोगे, आज internet का जमाना है, आज और accurate price के बारे में data लेकर आओ कि महंगाई जादा है तो है क्यों, कम है तो है क्यों, तब ही जाकर, आप accurate data लेकर जब आओगे, तब ही जाकर, अब जादा से जादा महंगाई को accurately ना अप पाओगे, अब आप पूछोगे सर, WPI निकालने का, what is the purpose, मेंज में क्या सवाल बन सकता है, अगर मेंज में सवाल बना, WPI, CPI में क्या revision होना चाहिए, प्रोफेशर अमेश चन जी की recommendation लिख दो, मेंज में सवाल बना, कि अपन WPI निकालने क्यों, किसी भी देश की macro और micro economic situation, macro और micro economic situation, वो WPI बता सकता है, wholesale के level पर, जिस पर अभी कोई ग्राहक के level पर क्या चीज़ है, महंगी हो जाती है, wholesale level पर सिर्फ wholesaler का ही impact है, मतब कि एक इंसान है, वो गेहूंगा रहे है, वो सब मिलकर एक ही wholesaler को बेच देते हैं, अब वो wholesaler के level पर, price क्या है चीज़ों क commodities का price क्या है, यह देखना पड़ता है, wholesaler के level पर, चीज़ों का price क्या है, this is important to be evaluated, और उस पर accurate estimation होता है, और overall economy पर impact कितना आ रहे है, पूरी अर्थिवस्ता पर यह देखना होता है, सरकार, पहली control कर ले, देखो एक बात बताओ, अगर wholesale level पर कोई चीज़ महंगी हो गई, हम जब तक ग्राहक तक पहुँचेंगे, तब तक बहुत और महंगी हो जाएंगे, बहुत महंगी हो जाएंगे, तो सरकार उनके बढ़ते हुए दाम को control करने की कोशिश कर ले, तो आप और मेरी जैसे consumers को सस्ते टमाटर मिलेंगे के नहीं मिलेंगे, इसी लिए तो मैं कहे रह सरकार में जितने भी policy maker बैठे हैं, देश के बड़े-बड़े status station WPI के data का इस्तमाल करते हैं, कि चेक करें कि prices कितने बड़े हैं पहले के मुकाबले, अब एक किसान है, किसान देख रहा है कि 10 साल पहले मैं 20 रुपे किलो ग्राम के साब से wholesaler को बेचता था, तो आज at least मैं 30 रुपे तो बेचूं, इतना तो increase करूं, तो एक किसान को भी wholesale का data चाहिए, सरकार को क्यों ना चाहिए फिर, सरकार को तो चाहिए ही होगा, obvious सी बात है, because everybody wants growth, चीजों के दाम बढ़े, sustainable तरीके से बढ़े, कोई दिक्कत नहीं है, पर जहां पर sustainability खतम होती है, जहां पर अच के मन में छप गया होगा अब, WPI क्या है, छप गया होगा सब के मन में, अगला है CPI, consumer price index, जो की consumer के level पे हम देखते हैं, CPI, consumer price index, अब wholesaler के बाद distributor, retailer, कई सारे लोग हो सकते हैं, आप कोई चीज खरीदते हो न, बहुत बिचॉलिये उसमें जुड़े होते हैं, बहुत intermediaries काती है, CPI आज हमारे लिए इतना जरूरी है, कि पहले RBI, WPI को यूज करता था, देश में inflation को नापने के लिए, आज RBI, CPI को यूज करता है, और यह prelims में question बन चुका है, कि आज Reserve Bank of India, consumer price index का इस्तमाल करके, data produce करता है, हमारे देश के अंदर, CPI का इस्तमाल करके, data produce करता ह है, हमारे देश के अंदर, और CPI के data का इस्तमाल करके ही, हमें पता चल पाता है, कि हमारे देश के अंदर, actually, कितनी महंगाई बड़ी है, या घटी है, हमारे देश में consumer level पर कितनी महंगाई रही है, इसके basis पर हमें पता चल पाता है, अब जड़ा आप देखे, CPI, consumer price index, यह का data, यह important है, जानना, consumer price index का data, कौन सी organization बनाती है, actually, CPI भी अलग-अलग variant में आते हैं, जैसे गाडियों की अलग-अलग variant होती है, VXI, ZXI, जैसे आपके chocolate की भी अलग-अलग variant होते है, अलग-अलग, आपके cold drink की variant होती है, Mirinda, Fanta, Thumbs Up, Coca-Cola, ऐसी CPI के भी अलग-अलग variant है, पहला variant है, जो की CPI को नापता है, industrial worker के level पर, industrial worker कौन होते है, अचा, industries कहा होती है, गाओं में या शहरों में, urban areas में, you का मतलब शहरों में, urban areas, शहरों में होती है, उनके level पर महंगाई कितनी बढ़ रही है, यह CPI, industrial worker नापता है, कौन data इखटा करता है, यह prelims में सवाल बन चुका है, labor bureau, यह ministry of labor and employment के तहट आता है, labor bureau data इखटा करता है, मैं अगर आज 2023 का data, किसी base year से compare करना चाहों, तो base year कौन सा है, अभी recently कुछ समय पहले change हुआ था, 2016 base year है, अच्छा यह ठीक है, इसका फाइदा पते है, शहरों में कितनी महंगाई बढ़ी है, जितनी महंगाई बढ़ी है न, सरकार उसका data इखटा करती है, आपकी भी कल जाके जब सरकारी नौकरी लग जाएगी, तो आपको एक तो basic salary मिलेगी, basic salary के उपर आपको dearness allowance भी मिला करेगा, आपको DA भी मिला करेगा, dearness allowance महंगाई बत्ता, सरकार को कैसे पता कितना महंगाई बत्ता देना है, गवर्मेंट को कैसे पता होगा, how much dearness allowance is to be given, easy की तो इनी level पर तो देखेगी कि शहरों में रहना कितना महंगा हो गया है, अगर salary हम x amount की दे रहे हैं, तो उस पर कितना percent increase करना चाहिए, 5%, 10%, 20%, जब आप industrial workers की salary compare करोगे, देखोगे, कि industrial workers को पहले कितनी salary मिलती थी, अब कितन salary मिल रही है, क्योंकि महंगाई बढ़ गई है, या industrial workers के level पर कितनी महंगाई, कितनी चीजों के दाम increase हो गए है, आपको जब एक बार ये पता चल गया, अरे वाह, उसके बाद तो आप low की salary बढ़ा सकते हो, फिर तो आप भी अपने बॉस के पास जाके कह सकते हो, कि सर कहने के लिए, isn't it, so 2016 के data से हम compare करते हैं, base year 2016, जब भी सरकार कोई pay commission मनाती है, महंगाई आयोग बनाती है, महंगाई से लडने के लिए, pay commission आपकी salary बढ़ाते हैं, जैसे 7th pay commission आया था कुछ टाइम पहले, तो वो इनके data का इस्तमाल करते हैं, clear है, ये data हर महीने compute होता है, औ पर अगर आपको compare करना है base year से, तो base year 2016, कि पता चले तब से लेकर अब तक कितनी महंगाई बढ़ी है, वैसे हर महीने काता है, अपरेल का, में का, जून का, जुलाई का, हर महीने काता है, ठीक है न, अब देखो, दूसरा, ये तो शहरों के लिए हो गया, चलो गाओं भी च कहाँ पर शहरों में, अरे गाओं में, रूरल एरियास के अंदर, उनके लेवल पर कितनी महंगाई बढ़ती है, यहाँ पर अबडेशन नहीं हुआ है, यहाँ भी 1986-87 का ही base year use किया जा रहा है, use हो रहा है, सोचो, such a bad and poor data will come, 1986-87 के लेवल से आज को compare कर रहे हो, बताओ कहीं इसे भी census बात का, government को यहाँ पर सुधार करना चाहिए, अब अच्छा कह रहा है, सर, CPI का market से क्या relation है, consumer price index का market से क्यो relation नहीं होगा भई, market में आप और मेरे जैसे consumer के level पर चीज़ है, किस rate पर विक रही है, वो आप compare CPI के माध्यम से ही करते हो, obviously होगा, बिलकुल होगा रि अब agriculture labor में 1986-87 का data use होता है, कौन निकालता है यह data, यह निकालती है, ministry of labor and employment, labor bureau, और यह question exam में पहले आ चुका है, labor bureau के द्वारा ही यह data निकाला जाता है, 1986-87 का base year है, उपर भी labor bureau था, industrial worker में, यहाँ पर भी labor bureau है, agriculture में, अब एक और चीज़, गाउं के अंदर, सारे लोग ख खेती करते हैं क्या, नहीं सर, कुछ लोग गाउं में मजदूरी भी करते हैं, rural laborer होते हैं, जैसे मनरेगा है, महात्मा गांधी, National Rural Employment Guarantee Act, उसमें लोग गाउं में मजदूरी कर रहे हैं, building मनाते हैं, दिवार बनाते हैं, कुएं खोते हैं, जो भी काम मिलते हैं, करते हैं उन्हें हम कहेंगे, rural labor, यह हो गया तीसरा, third, कि सारे तो खेती नहीं करते हैं, सारे तो agriculture में जुड़े नहीं हैं, कुछ तो rural activities, rural labor की activities करते हैं, यहाँ पर data monthly एक खटा करते हो आप, 1986-87 का base year यहाँ पर भी और यहाँ पर भी labor bureau आता है, same है जैसे agriculture labor का है, इसको change होना चाहि पूरी है, it's important for us to change it, update it, update करोगे तभी फायदा है, यह तीन आपके basic CPI देखने मिले, अब कौन सी organization इनने बनाती है, यह आपको याद रखना है, labor bureau, मैं screen को हटा कर अब कुछ और नया लिखने जा रहा हूँ, इसलिए मैं बार-बार इन पर focus कर रहा हूँ, बस एक अलग है industrial worker अलग है, industrial worker में शहर में देखा जाता है, 2016 का base year है, बाकी दोनों में 1986-87 का base year है, अब चल रहे हैं तीन और CPI पर, वो कौन से हैं, एक है total of urban areas, पूरे शहरों के अंदर जो देखेगा, एक है total of rural areas, और एक total of urban plus rural areas, combined, तो इन तीनों के दर्शल करते हैं, चलिए अगली screen पर अब CPI पहली बाद, मैंने बोला CPI U, मतलब शहर के अंदर कितनी महंगाई बड़ी, urban areas में, दूसरा CPI R, rural areas में कितनी महंगाई बड़ी, और तीसरा इन दोनों का total, CPI C, combined, शहर और गाओं में कितनी महंगाई बड़ी है, how much inflation has increased in the rural areas, और in the urban areas, पहली बाद, urban areas में, भारत सरकार की Ministry of Statistics and Program Implementation, जिसे शौर्ट में मौस्पी कहते हैं, कौन सी ministry, Ministry of Statistics, सांखी की मंत्रा ले, Statistics and Program Implementation, और योजना कारियानवयन, एक ही मंत्रा ले है, Program Implementation, अब देखो, मौस्पी जो है, इसके तहट एक body आती है, क्या नाम है उसका, उसका नाम है NSO, National Statistical Office, उसके तहट भी एक body आती है, PSD, अब यह सर, PSD क्या है, इतनी bodies कैसे याद रखेंगे, यह है, Price Statistics Division, Price Statistics Division, कौन से मंत्रा ले में आती है, Ministry of Statistics and Program Implementation में आती है, क्या काम करती है, शेहरों में, क्या लगती है शेहरों में, जहां पे consumer जाके समान खरीते हैं, मंडियां, Markets, 1114, 1114, इंडिया की Markets में, Price Statistics Division के अधिकारी Officers, जा जाके डेटा कलेक करते हैं, कि भई, यह बताओ, यह लौकी क्या rate है, बिंडि क्या rate है, आटा, चावल, ऐसे ही खटा करते हैं, data, क्या rate है इनका, फिर compare करते हैं, अरे भई, पिछले महीने अपरेल में कितना था, आज इतना है, पिछले साल कितना था, आज इतना है, दोजार बारा में कितना था, आज इतना है, उसे आप compare करते हो, यह सारा काम 1114 मंडियों में जाकर, अलग-अलग states और union territory में, field officers करते हैं, जो कि price division के तहट, price statistic division के तहट, field operation division के तहट आते हैं, of ministry of statistics and program implementation, और यह हर हफ़ते जा जाकर ऐसा data इखटा करते हैं, ताकि पता चले, शहरों के अंदर महंगाई कितनी बढ़ी है, कितना standard of living बढ़ गया, अब तब accurate information निकल के आती है, तुम्हें कह लग रहा था, ऐसी मजाक मस्ती चलती है, इतना काम होता है, तब जाके data निकलता है, 2012 के data को compare करते हैं, जो उसका base year है, CPI urban का, अब rural वाले भी ऐसे ही करते होंगे, पर वो गाओं में, मंडियों में जाते होंगे, गाओं की markets में जाते होंगे, वहाँ पर देश की 1181, 1181 मार्केट में, जा जाकर, field officers supervision करते हैं, data इखटा करते हैं, दो हजार, बारा के base से compare करते हैं, यहाँ पर भी 2012 है, question बनेगा prelims में, CPI urban and CPI rural has the same base, true or false, well, 100% true, दोनों सही हैं, बिलकुल सही हैं, यह बन सकता है question, तीसरा, CPI combined, अब question बनेगा, कि यह आपका ministry of labor and employment निकालती है, गलत, यह वही ministry of statistics program implementation, NSO ही निकालती है, तभी तो मैंने एक साथ इनको लिखा था, NSO इन तीनों को इखटा करती है, और तीनों को आपके सामने प्रस्तुत करती है, जहाँ पर 1114, शहरों के अंदर, मंडियों का डेटा, 1114, शहरों का मंडियों का डेटा, और 1181, गाओं के मंडियों का डेटा, markets का डेटा इखटा किया जाता है, और CPI combined बनाया जाता है, CPI combined 2012 के data के basis पर दिया जाता है, अब 2012 का डेटा हम देखते हैं, तो तीनों में 2012 का डेटा है, तीनों में NSO है, जो काम कर रही है, CPI urban, CPI rural and CPI combined, combined में दोनों का आपने जोड दिया, हम इंडिया में सबसे popular, सबसे बड़ा general presentation of the economy, के देश में price बड़े के नहीं बड़े, जो देखते हैं, वो देखते हम, CPI combined के माध्यम से, in fact, RBI भी हमारे देश में inflation को manage करने के लिए, CPI combined का data use करती है, और यह prelims में सवाल बन सकता है, और confused अब नहीं होगे, अब आपके number आएंगे क्यों, क्योंकि वसू सरनेव आपको बता दिया है, कि CPI combined is being used by the Reserve Bank of India to target inflation in India, महेंगाई को control में रखने के लिए, महेंगाई कितना है, उसको manage करने के लिए, Is it clear to you all now? मैं guarantee दे सकता हूँ कि हर इंसान को यह चीज clear होगी, इस level पर जाके हमें पढ़ना पढ़ता है, जो कि आपको बाकी वीडियो में नहीं मिल पाता, UPSC के preparation में, एक सवाल सबके मन में आता होगा, सर सरकार ही तो है जिसके पास पैसे चापने की machine है, इतने सारी mints है, इतने सारे printing press है, सरकार ही note छाप दे न, देखो एक बात समझो, इस problem को कहते है deficit financing की problem, आप बात तो सही कह रहे हो, note छाप सकती है सरकार, फिर एक बात समझो, सरकार आप और मेरे को note distribute करेगी, हम loan लेंगे, हमारे पास पैसा आएगा, तो seller जो कोई चीज बेचते हैं, वो आख बंद करके थोड़ी न बैठे हैं, seller जो हैं, वो आपको जो sale कर रहे हैं, जो बेच रहे हैं, वो लोग आपको price बढ़ा के बेचने लगें, उन्हें पता है, आपकी जेब में पैसा है, और आप किसी भी हाल में ज़्यादा price पे पे जाओगे, it is 100 trillion dollars, जो 100 trillion dollar का data आपको देखने मिल रहा है, Reserve Bank of Zimbabwe ने जो इन नोट प्रिंट किया है, ये क्यों है, क्योंकि इस देश में इतनी जादा महेंगाई बढ़ गए, क्योंकि वहां की सरकार ने यही गलती करी, they started printing unlimited money, ये सोच कर, कि अरे हमारे देश के अंदर तो हम और नोट फेला देते हैं, लोगों में और पैसा लोगों के पास आएगा, तो महेंगाई बढ़ रही है, तो क्या ही फरक पड़ेगा, महेंगाई बढ़ रही है, लोगों के पास और पैसा आजाएगा, वो पे करके खरीद लेंगे चीज़े, बट seller भी तो फिर और rate बढ हा देंगे ना, seller भी तो होश्यार है, suppliers and sellers, इसलिए this never works, बलकि इससे ऐसी hyper inflation की problem देखने मिलती है, अब यह hyper inflation होता क्या है, अलाग-अलब types of inflation होते क्या है, that we are going to study in the upcoming lectures, हम inflation का topic पढ़ रहे थे, हमने inflation की शुरुआत करे थे, inflation क्या है, महंगाई, मुदरा स्वेती, और किसी एक चीज़ के दाम नहीं, basket of commodities के जब दाम बढ़ने लगते हैं, मतलब कई सारी चीज़ों के, जो हम आम जिंदगी के अंदर इस्तमाल करते हैं, some goods, some services, अलग-अलग वस अरे महंगाई है, अर्थवस्ता में वो सही नहीं है, जब normally कई सारी चीज़ों के दाम बढ़ रहे होते हैं, तब जाकर आप inflation कहते हो, inflation के concept के अंदर fuel भी महंगा हो रहा है, खाने पीने की चीज़ों भी महंगी हो रही है, fruits, vegetables भी महंगी हो रही है, gas, CNG, LPG, यह सब महंगा हो रहा है, इसलिए किसी एक चीज़ के दाम को महंगाई नहीं कहते, combined आप अलग-अलग चीज़ों के दाम को, अगर मैं अलग-अलग चीज़ों को एक लाइन में summarize करना चाहूं, तो उन्हें basket of commodities कहा जाता है, यह बात याद रखिएगा, अचा अगर आप आज पहली बार हम करने वाली है series, और बहुत असान शब्द मैं मैं आपको हर topic पढ़ाता हूँ, आज हम देखेंगे causes of inflation, इससे पहले मैं WPI और CPI के बीच का फर्क आपको पढ़ा चुका हूँ, आज पढ़ाऊंगा inflation होता किस वज़े से causes क्या है, demand pull क्या होता है, cost push क्या होता है, built-in inflation क्या हो पर आज इसको थोड़ा और advanced level पर हम समझेंगे, WPI और CPI हम पहले पढ़ चुके हैं, आज समझे कि कौन से कौन से कारण होते हैं महंगाई बढ़ने के, सबसे पहला कारण है demand pull inflation, यह सबसे पहला type है, महंगाई क्यों बढ़ती है, क्योंकि चीज़ों की demand बढ़ने लगती है demand बढ़ने लगती है का मतलब, एक बात समझो, demand और supply के बीच का फरक क्या होता है, पहले तो यह समझो, आप एक buyer हो, एक खरीदार हो, मैं आप से सवाल पूछता हूँ, आप कोई भी चीज कितने दाम पर खरीदने तयार होगे, मैं अगर आपको तीन option दूँ, मैं आपको ब कितने पर खरीदना चाहोगे, 40 पर, 50 पर, 80 पर, सर मैं as a buyer तो हमेशा सस्ते से सस्ते पर खरीदना चाहोगा ना, lowest possible price पर खरीदना चाहोगा ना, सर, तो ठीक है, buyer lowest possible price पर खरीदना चाहेगा, और seller, seller कितने पर बेचने चाहेगा, ऐसा व्यक्ति, मानली जब आप एक बेचने व्यक्ति है, you are selling something, आप कितने पर बेचना चाहोगे, 40 रुपीज पर, 50 रुपीज पर, या 80 रुपीज पर, एक seller चाहेगा, maximum price पर बेचने की, 80 रुपे पर बेचने की, और एक buyer चाहेगा, कम से कम price पर खरीदने की, अब देखो, दोनों अलग अलग चीज़ने चाहते हैं, दोनों का intention अलग-अलग है, बट ऐसे तो deal कभी होने नहीं वाली, क्योंकि एक buyer सस्ते सस्ते पर खरीदना चाहेगा, और seller महंगे से महंगे पर बेचना चाहेगा, तब फिर क्या किया जाए, ऐसी अवस्ता में, ऐसी situation के अंदर, buyer और seller, price negotiate करते हैं, चीज का दाम negotiate करते हैं, अब इसी चीज को मैं अगर economics के point of view से, एक graph के through represent करूँ, जहां पर ये वाला जो आपको site देखने मिल रहा है, ये price को show करता है, और ये quantity को show करता है, और जैसे जैसे उपर की और जा रहा है, price बढ़ रहा है, मतब जैसे for example, यहां पर आपका price होता था, 10, 10, ये 20 हुआ, फिर 40, 50, 60, 70, 80, ऐसे आपको अलग-अलग prices देखने मिलेंगे, ठीक है न, इसी तरीके से इस तरफ आपको quantity बढ़ती हुआ देखने मिल रहे है, जितना जादा quantity बढ़ रहे है, उतना जादा समान खरीद होगे, अब आप 40 रुपीज पर कम खरीदने तयार हो, नहीं, जादा खर खरीदना चाहोगे, 40 रुपीज पर, अब जादा खरीदना चाहोगे, 50 पर थोड़ा सा कम खरीदोगे, और 80 होने पर प्राइस बहुत जादा बढ़ जाने पर आप और कम खरीदोगे, क्योंकि बहुत जादा महेंगा हो गया है, आम जनता नहीं है, आफोड कर सकती, जब 40 पर चीज मिल रही थी, तब फोड कर पाओगे, 80 पर थोड़ी ना फोड कर पाओगे, अच्छा, अगर आप कोई चीज बेचना चाहते हो, तो आप 40 रुपे पर कम चीज़ें बेचना चाहोगे, आप 50 रुपे पर थोड़ा जादा बेचना चाहोगे, प्राइस हाई मिल रह चाहेगा, और उस बेस्ट प्राइस के लिए, जैसे सब्जी मंडी में जाते हो, आप कहले हो कि भाया, यह आम किस रेट दी है, मैंगो क्या रेट है, वो कहते है, 100 रुपीज किलो, कि नहीं भाया, कल तो 60 रुपीज किलो होते थे, मैं आप से 60 से जाधा का रेट नहीं दू जहां पर खरीदार, खरीदने वाला व्यक्ति, डिमांड करने वाला व्यक्ति तयार है खरीदने के लिए, और सप्लाई करने वाले व्यक्ति, बेचने वाले व्यक्ति भी तयार है बेचने के लिए, यह है एक बेसिक कॉनसेप्ट एकॉनोमिक्स का ग्राफ आपको याद नह बारिश जादा होनी की वज़े से टमाटर की फसल घराब हो गई थी जिस वज़े से आपको देखने मिलेगा उसके प्राइज दिन दुगनी राज चौगनी स्पीट से बढ़ने लगे बहुत तेजी से जब ग्रो होने लगे तब आपको देखने मिलेगा कि लोगों को 200 खरीच तती ना 30-40 रुपए किलो वाला टमाटर 200 रुपए में तो क्या हुआ डिमांड बिकेम मोर देंद सप्लाई सप्लाई उतनी हो नहीं रही थी बिक उतना रात था नहीं मार्केट में अवेलेबिल्टी उतनी थी नहीं बढदी के डिमांड बहुत जादा थी और जिस क्यों है यह महेंगाई का टाइब आता है तो किस होसे आता है हमारी आबादी दिन बादी बढ़ती जा रही है और जितनी ज्यादा हमारी पॉपुलेशन बढ़ रही है लोग उतना शी करेंगे उतना ही चीजों को यूज सप्लाई उतनी होनी पाए पार है क्यूँ क्योंकि बाड आ जाती है खड़ी फसल खराब हो जाती है इसलिए पॉपुलेशन बढ़ने की वैसे हमें महंगाई बढ़ती है देखने मिल रही है दूसरी बात ब्लैक मनी अब एक इंसान है एक इंसान है महीने का 60,000 रुपे कमाता है ठीक है उसको टैक्स देना पड़ता है 15,000 पर जो इनसान ब्लैक में काम कर रहे है कैश में काम कर रहे है जैसे प्रॉपर्टी का काम होता है प्रॉपर्टी में अगर आप फॉर एक्जामपल 1.5 करोड का कोई घर खरीद रहे हो तो हो सकता है 60 लैक्स ही आप उसको सरकार को दिखाओ कि मैंने वाइट में चेक के मनी होगा पे करने के लिए वरना उस पैसे में से टैक्स निकाल के गवर्मेंट को देना पड़ता वड़ आपने कैश में यूज किया है तो गवर्मेंट को तो पता ही नहीं है कि आपने पैसा यूज किया भी है या नहीं किया और उस पर सरकार ने आपसे टैक्स नहीं लिय और क्योंकि सरकार ने आपसे टैक्स नहीं लिया तो आपके पास जो रिसोर्स जो यह पूरा रिसोर्स पढ़ा इसका फाइदा क्या गवर्मेंट हैस नौट टेकन एनी टैक्स रॉम यू तो सीधी सी बात है कि आप उसे कहीं पर भी इस्तमाल कर सकते हो आप उसे कैसे भी इस् पेसर पेशा इंसान है कि अपनी से पहले टैक्स कटवा देता है उसके पास तो उतना पैसा नहीं है घर खरीदने के लिए गाड़ी खरीदने के लिए पर जिसके पास black money है, वो बहुत अराम से घर खरीद सकते हैं, गाड़ी खरीद सकते हैं, बिना tax दिये, उनका जो पैसा tax में कट जाता, वो बचा लिया उन्होंने, उनके पस जादा पैसे हैं, जादा money है, जादा disposable income है, जादा खर्च करने योग ये आए है, इस वज़े से black money महंगाई को बढ़ाता है, हमें अगर अपने देश के अंदर महंगाई कंट्रोल करनी है, एक movie आई थी, शिवाजी दबॉस, रजनी कांथ की एक movie अगर आपने देखी है, बायचांद, यूट्यूब पर भी available है, उसमें दिखाया कि वो निताओं के बड़े-बड़े politicians के, MLA's के black money को पकड़ते हैं, और कहते हैं कि कितने लाखो करोड़ों में black money है, क्यों? क्योंकि उससे महंगाई कंट्रोल में आ सकती है, उस black money का use elections में किया जाता है, उस black money का use crimes में किया जाता है, उस black money से property घरीदी जाती है, इस वज़े से black money हमारी अर्थ व्यवस्था के लिए काला धन, काला धन मतलब ऐसा income जो या तो आपने illegally कमाई है, और सरकार को उसके बारे में report नहीं किया, या चलो legally भी कमाई हो, पर फिर भी सरकार को report नहीं किया, और उसमें tax नहीं पे किया, वो आपका black money कहा जाता है, और black money जादा होने की वज़े से economy में बहुत disruptive impact आता है, इसके अलावा, लोगों की हो सकता है income बढ़ गई, अब जैसे लोगों की income बढ़ने लगती है, 1991 के बाद, पिछले 30 साल पहले, इंडिया के अंदर foreign investment, foreign companies आनी शुरू हुई, कई लोगों को उन foreign companies में नौकरी मिली, foreign investment इंडिया में आई, factory खुली, दुकाने खुली, लोगों की level of income बढ़ने लगी, वरना पहले तो लोग सोचते थे, कि government sector ही है, जहां पर job चाहिए, प्राइवेट सेक्टर क्या ही है, 1991 के बाद से, इडिया में प्राइवेट सेक्टर भी बहुत दादा ग्रो हुआ है, और जो normal computer science graduate है, 6-7 साल के बाद अच्छा पैसा भी कमा रहे हैं, foreign companies के लिए जो काम करते हैं, 25 लाग, 30 लाग, 40 लाग, 50 लाग का package भी होता है, अब ये मत कहना, कि सबका 50 लाग का package नहीं होता, लक्ष्मन, पर कुछ लोगों का तो है, level of income generally तो बढ़ी है ना, तो इस वज़े से तो कहरो, जब लोगों की level of income बढ़ती है, तो वो लोग जिनकी income बढ़ गई है, वो ज़्यादा demand कर सकते हैं, वो ज़्यादा afford कर सकते हैं, कुछ भी पैसा देकर चीज़े खरीदने तयार होते हैं, इस वेसे महिंगा ही बढ़ती है, अब ये prelims में, आपका एक statement form में पूछा दा सकता है, कि which are the following are the factors for the increase of inflation, rise in income लिखा होगा या increase in income level लिखा होगा, कि आए बढ़ जाना, तब आप confused हो जाओगे, पर ये सही है, अच्छा, एक और point देखो, excessive government expenditure, जब सरकार बहुत ज़्यादा खर्चा करने लगे, जब government की तरफ से बहुत ज़्यादा expenditure होने लगे, तो ये आपका एक reason और बनता है, जिस वज़े से हमारे देश के अंदर महंगाई बढ़ती है, ये एक और factor बनता है, एक और reason बनता है, जिस वैसे महंगाई बढ़ती है, क्यों? क्योंकि government non-developmental वो खर्चा जो development पर यूज नहीं हो रहा, non-developmental expenditure करती है, खर्चा करती है, जैसे subsidy बाटना, अब किसानों को सरकार PM किसान योजना के तैर 6000 रुपे दे रही है, 6000 रुपीस PM किसान योजना में, अगर आप farmer हो, किसान हो, आप सरकार से ले सकते हो, बिना कोई सवाल पूछे, बस ये प्रूव कर देना कि आप किसान हो, आप से लिया जा सकता है, एक और question बनता है, tax topic से जुड़ा हूँ है, कि क्या इंडिया के अंदर agriculture income को tax के दाइरे में लाना चाहिए, क्योंकि अभी फिलाल agriculture income section 10 के तहट exempt है, income tax act के तहट, एक और सवाल बनता है, कि agriculture income को क्या हमें इस दाइरे में लाना चाहिए, ऐसे सवाल mains में बन सकते हैं, अच्छा, mains की तैयारी भी तो करनी होती है, मैं अपने sessions के मादियम से आपको book पढ़ा दे रहा हूँ, बट पढ़ने से जादा आपको test देना, topics को apply करना, books के तरू revise करना ज़रूरी होता है के नहीं होता, और जब ये सारी चीज़ें ज़रूरी हैं करने की और आप नहीं कर पा रहे हो, तो कैसे actually आपको वो necessary guidance मिले, जो कि आपको preparation में help करे, study IQ के platform पे, क्योंकि अभी फिलाल दो दिन, आज और कल 30, 30 तारिक को और 31st को study IQ के courses में आपको extra discount मिल रहे है, UPAC live batches में अगर आप जाके admission लेना चाते हैं study IQ के, क्योंकि मैं एक चीज़ सज़ेस करूँ, 300 दिन बच्चे हैं, 2024 का, अपने attempt के साथ gamble मत करोगी, चार वीडियो यूट्यूब पे देख ली दो वीडियो, यहां देख ली चार वीडियो, वहां देख ली काम करता है, ऐसा नहीं होता है, UPAC preparation से वीडियो के सारे नहीं होता है, आपको पूरा ecosystem चाहिए, जहां पर आपको live class के notes, handwritten notes और revision material, हर subject की किताबें, हर subject की किताबें, prelims हो, mains हो, हर subject की किताबें आपको मिलेंगी, आपको experts के दोरा पढ़ने का मौका मिलेगा, अभी आपको 2024 batch में, शशांक सर, शशांक त्यागी सर, quality पढ़ा रहे हैं, ऐसे हिस्ट्री पढ़ाई जाएगी, ऐसे मैं economics पढ़ाऊंगा, हर individual faculty, respective faculty आपको आके पढ़ाएंगे, और अच्छे से अच्छे faculty study IQ के platform पे available है, आपन लगाएंगे, तो code apply नहीं होगा, पर वसू लाइव लगाएंगे, तभी code apply होगा, जिससे आपको maximum discount minimum price पर मेरी personalized guidance के साथ आपको मिल पाएगा, UPSC preparation में एक सार्थी होना है, guide होना, mentor होना बहुत ज़रूरी है, वरना लाखों लोग तयारी करते हैं और final selection सिर्फ हजार लोगों का होता है, दस लाख लोग तयारी करना शुरू करते हैं, पांच लाख लोग सिर्यस तयारी करते हैं, जिन में से सिर्फ 1000 का selection होता है, तो don't gamble with your career, अपनी जिंदगी के साथ, अपने time के साथ बिलकुल भी मजाक, मस्खरी, मकॉल ना करें, प्योर इंग्लिश में, या बाइलिंगोली, या प्योर हिंदी के अंदर आपको admission लेने का मौका मिल रहा है, एक discounted price पर course मिल रहा है, minimum lowest cost पर जो डेर्ड लाख दोलाख रुपे में आप खरीते हैं, वही चीज़ें आपको मिल रही है, आंसर राइटिंग, practice और evaluation हम daily कराते हैं, मैं खुद आंसर राइटिंग, कि मैं आपकी help करता हूँ, proper answer frame कैसे किया जाए, उसमें help करता हूँ, तो इसको benefit प्लीज उठाइएगा, वसू live admission discount code लगाके, जो कि मुझे भी incentivize करेगा for my hard work, और मेरी personalized guidance आपको provide करेगा, जहाँ पर दिन के कुछ घंटे, कुछ समय आप से मैं बात करूँगा, interact करूँगा और आपको guide करता रहूँगा, regular basis पर उसके लिए आपको वसू live admission discount code उसकरना होगा, और भी जानकारी चाहिए, because it's not a small thing, ठीक है ना, खरीते टाइम आपको और सवाल पूछने होगे, अपने parents से आप चाहते होगे कि मैं बात करूँ, तो don't worry, I will guide you, आप में इसाट टेलिग्राम पर connect हो जाना, जो की मैं बताई चुका हूँ, नीचे आप लिखा हूँ, अभी देख रहे होगे, टेलिग्राम ग्रूप कौन सा है, और कौन से causes है, demand, pull, inflation बढ़ने के, मैंने आपको major causes तो बता दिये हैं, एक और बहुत बड़ी problem है, सरकार क्या करती है, note चापती है, और दबा के note चापती है, जैसे कि Zimbabwe के अंदर आपको देखने मिलेगा, कि वहां की government ने note चापना शुरू किया, unlimited तोर पर, इसे कहते है, deficit finance करना, या deficit financing की term, या terminology इसके लिए use की जाती है, अब Reserve Bank of Zimbabwe ने 100 trillion dollars तक के note चापे हैं, य इंडिया में maximum 2000 रुपे की currency है, वो भी सरकार वापस खी चली है, उसके बाद सिर्फ 500 रुपे की currency, सबसे बड़ी currency रह जाएगी, और सोचिए, जिंबाबवे को 100 trillion dollar तक का note चापना पड़ा, क्यों? क्योंकि ये गलती कर गए, इन्हों ने सोचा, कि note चापने की machine हमारे पास ये नोट चापते रहेंगे, चापते रहेंगे, चापते रहेंगे, और जनता को बाट देंगे, चीज़ें अगर महंगी हो रही है, कोई बात नहीं, जनता को और पैसा दे दो, चाहे वो लोन लेके पैसा इखटा करें, चाहे वो उधार लेके खटा करें, चाहे वो कहीं से भी उनके पास पैसा आये पर पैसा आना चाहिए अब गवर्मेंट ने सोचा तो बिल्कुल ठीक कि देखो पैसा कई से भी आये जनता उसका यूज करे उसका इस्तमाल करे और खर्चा करे बट प्रॉब्लम क्या हो गई कि लोगों के हाथ में पैसा बढ़ने लगा आने लगा and inflation एक बहुत simple line में आप समझ सकते हैं too much money chasing too few goods inflation का मतलब ही आई है कि बहुत सारा पैसा लोगों के हाथ में अगर घूम रहा है तो एक term use किया रहाता है too much money बहुत जादा पैसा लोगों के हाथ में घूम रहा है तो chasing too few goods जिससे वो कम चीज़ें जो limited quantity में चीज़ें available हैं उनक too much money chasing few goods two few goods भी लिख सकते हो few goods भी लिख सकते हो बहुत जादा पैसा है लोगो के पास अब देखिए जब सरकार buyers के हाथ में खरीदारों के हाथ में ज्यादा से ज़ादा पैसा दे रही है चाये वो banks से loan में लें तो sellers को भी तो दिख रहा है लोगों के हाथ में पैसा जाधा है, कि कल को अगर कोई 100 रुपे की चीज खरीदने के लिए तयार था, afford गरने के लिए तयार था, आज 300 रुपे की चीज़, वही चीज 300 रुपे में खरीच सकता है, वही चीज 600 रुपे में खरीच सकता है, वही चीज 1000 रुपे में, 10,000 रुपे में खरीच सकता है, seller भी तो ये चीज जानते हैं तो seller अपने rate बढ़ा देंगे और खाने पीने की चीज़ा या consumption की चीज़ा महंगे होने लगेंगे और buyers को जादा पैसा देना पड़ेगा जिस वज़े से महंगाई अर्च वस्ता में और बढ़ेगी तो और note छापना और currency print करना सरकार के लिए फाइदेमंद नहीं रहेगा कई बार government currency print करती है कई बार government खुद उधार लेकर आती है और जनता में पैसा बाटती है कई बार सरकार खुद fiscal deficit करती है उधार लेती है देखो ये दो टर्मे जी एक है fiscal deficit और currency print करने को deficit financing कहते है deficit financing जिसका मतलब है कि आप अपने खाटों को पूरा कर रहे हो नोट चाप चाप कर और fiscal deficit जिसका मतलब है उधार ले रहे हो जनता की भलाई के लिए खर्चने के लिए इसमें problem ये है कि आपने जनता को buyers को पैसा खरीदारों को पैसा तो दे दिया बट sellers भी तो चा रहे हैं कि उनको जादा प्रैसा मिले जादा प्राइस मिले तो वो चीजों के rate बढ़ा बढ़ा कर बेचेंगे जिस वज़े से आपको देखने मिलेगा market में inflation और जादा grow करने लगेगा ये कभी भी एक अच्छी situation नहीं होती price control करना चाहिए आपको medieval history के अंदर भी मद्यकालीन भारत में भी कई सारे ऐसे राजा देखने मिलेंगे जिन्हों ने अपने दूत लगाए हुए थे market के अंदर अपने agents छोड़े हुए थे अपने spice छोड़े हुए थे कि कोई बड़ा चड़ा के जादा दाम पर तो समान नहीं बेचरा जिसका नुकसान आम जनता को हो जिसका नुकसान उनकी आम आवाम को हो इसी लिए सरकारे कोशिश करती हैं कि चीजों के prices एक level से जादा ना बढ़े inflation एक level से जादा ना बढ़े क्योंकि बढ़ गया तो फिर तो यह बहुत ज़्यादा हानिकारक होगा तो यह आपका demand pull inflation के तहट आपने देखा सीखा समझा जानबूच के मैंने demand pull inflation पर इतना emphasis दिया है क्योंकि इस पर एक question आने का exam में मेरे को लगता है बहुत ज़्यादा chance है बहुत ज़्यादा scope है दूसरा topic जो हमारा दूसरा type of inflation दूसरा cause of inflation है cost push इस पर मुझे लगता है सवाल आ सकता है इस पर हम पहले भी एक बार बात कर चुके हैं तो short मैं इसके बारें बताऊ जब चीजों के दाम बढ़ने लगते है cost बढ़ने लगती है वहाँ पर demand बढ़ रही थी है चीजों के दाम बढ़ रहे है प्राइस बढ़ रहे है automatically price ही बढ़ रहे है और क्यों बढ़ रहे है क्योंकि उन चीजों के अंदर इस्तमाल होने वाली labor की cost बढ़ गई है जादा salary मांग रहे है workers या उनके अंदर इस्तमाल होने वाला raw material महंगा हो गया जैसे तेल की कीमतें बढ़ने लगती है तो उससे जुड़ी जो भी चीजें उनकी कीमतें बढ़ने लगती है या तो taxes बढ़ गए है tax भी कौन से सर का आप से एक सवाल पूछ सकते है prelims के अंदर that सबसे जादा impact direct tax बढ़ने से होता है cost push inflation पे गलत direct tax से नहीं होता समझो कैसे indirect tax से सबसे जादा होता है indirect tax में आता है best example आपका GST goods and service tax कभी कोई समान खरीदे हो bill में देखा है goods खरीदे हो basically तब आपको GST देना पड़ता है अब goods and service tax जब आप pay कर रहे हो तब आपको अगर tax सरकार ने बढ़ा दिया तो जादा पैसा देना पड़ेगा और हर इंसान को देना पड़ेगा direct और indirect tax में फरक क्या है direct tax जिसकी एक level से जादा इंकम है जो अमीर है वही देता है direct tax मतलब directly आपकी income पर लगने वाला tax सरकार ने का सबकी income एक जैसी तो होती नहीं कुछ बहुत कमाते हैं कुछ बहुत कम कमाते हैं तो गरीबों के लिए कुछ exemption छोड़ा हुआ है और अमीरों के लिए जादा amount पर tax लगाये हुए है a large sum of money has been asked by the government from the people to give tax on that is an indirect tax indirect tax हर इंसान पे करता है चाहे बिस्किट खरीद रहे हो चाहे टीवी खरीद रहे हो चाहे फ्रिज खरीद रहे हो अब चाहे अंबानी हो चाहे वसू कटा रहा हो चाहे खुद हो कोई भी हो आपको tax देना पड़ेगा GST देना पड़ेगा वो छूट नहीं मिलती उसमें तो वो products के price को बढ़ा देता है अगर सरकार tax बढ़ा दे या अगर seller को चाहिए जादा profit अब तक वो चीज 100 रुपे की बेशता था जिस पर वो 20 रुपीज profit कमाता था 20% का पर अब उसको मजा नहीं आ रहा उसे 40% का profit कमाना है तो वही वो 100 की चीज 120 की बेचने लगेगा 40 रुपीज का profit कमाना है तो 120 की बेचने लगेगा और 120 की जब वो बेचेगा तो buyers के लिए खरीदारों के लिए तो rate बढ़ गया ना तो उनकी लालसा थी लालस था कि ज़ादा profit कमाए उनकी इच्छा थी कि ज़ादा profit कमाए बट ज़ादा profit कमाने की इच्छा होने के बावजूद आपको देखने मिलता है तो तो they are expecting more profit कि महंगाई बढ़ने लगती है और महंगाई जब बढ़ने लगती है तो उस वेसे आम जनता को बहुत ज़ादा लुकसान होता है एक और बहुत बड़ी problem है जिसकी वैसे cost push हो जाती है अच्छा एक बात बताओ अगर आप एक road से जिसका distance था 300 km होकर यहाँ पर कोई सबजी उठती है और यहाँ पर आप बेचने जा रहे हो ठीक है ना 300 km का सफर करके जाते से तो 300 km का जो transportation cost आई है वो उस सबजी की cost में जुड़ी होती थी क्योंकि जिसने बेचा है उसको तो उसका खर्चा उठाने ही पड़ेगा ना अब अगर यह रोड खराब है 300 km ना होकर आपको कोई और रोड लेनी पड़ रहे है 600 km पर जिसमें कई सारे टमाटर भी खराब हो जा रहे हैं सड जा रहे हैं तूट जा रहे हैं और फिर आपको जाना पड़ रहा है अपने destination पर तो यह एक infrastructure की कमी है इसे कहते हैं infrastructure bottle neck bottle neck का मतलब है कि देखें कोई भी bottle होती है जिसे मेरे पास एक juice की bottle पड़ी है इसके उपर एक धक्कन एक cap बनी हुई है तो मैं अगर इसे उल्टा भी करूँगा तब यह गिर नहीं रहा क्योंकि एक bottle neck है जो उसे गिरने से रोक रहा है एक धक्कन है जो उसे रोक रहा है गिरने से तो इसी लिए infrastructure को भी कोई अगर आगे बढ़ने से रोकती है चीज तो उसे infrastructure bottle neck कहते हैं जो आपकी cost जो आपका खर्चा बढ़ा देता है production cost या distribution cost बढ़ा देता है और सुनिये क्या होता है कई बारी कि आप लोग मान लीजे 30 रुपे के लोग गहूं खरीबते हैं अब किसान चाता है कि उसकी भी तो कुछ level of income बढ़े क्या आप job करते हो अपनी job से higher salary नहीं चाते कि हर साल आपको ज़्यादा पैसा मिले किसान इस साल अगर 30 रुपीज पर केजी प्राप कर रहा है next year expect करेगा 33 मिले next year expect करेगा 36 रुपीज मिले 40 रुपीज मिले किसान गलत थोड़ी ना है ऐसा सोचने में farmer is not wrong और उसे मिलना भी चाहिए सरकार क्या करती है एक minimum support price का system लेकर आती है minimum support price का मतलब है न्यूनतम तौर पे minimum तौर पे आपको देखने मिलेगा चीजों के agriculture crops के advance में price बता दिये जाते कि आप मानलो एक किसान हो आपको बोल दिया गया कि गेहूं उगाओ इतना पैसा मिलेगा 30 रुपीज किलो मिलेगा चावल उगाओ आपको 20 रुपीज किलो मिलेगा guaranteed सरकार से अगर मंडी में कोई नहीं खरीदेगा तो सरकार guarantee देती है आपसे खरीद लेगी आपने का ठीक है मैं उगाऊंगा और जब आपने उगाया और मानलीजे कोई खरीदने प्रियार नहीं है अब किसानों के लिए तो आपने MSP बढ़ा दिया उनको तो जादा level of income मिल गई उनकी तो income बढ़ गई पर जब 30 रुपे की चीज इस साल 33 की मिल रही है 36 की मिल रही है चालिस की मिल रही है मतब the price of commodities have risen the consumer has to pay the brunt of it consumer को वही चीज महंगी बिकेगी ना महंगी मिलेगी ना हम जैसे ग्रहा को जुद लास्टियर तक 30 रुपे का गियों खरीते थे साज वो 33 का खरीत रहे है उनके लिए तो महंगाई हो गई इस वज़े से cost बढ़ जाती है किसी खाने पीने की चीज की या किसी चीज की और इस वज़े से आपको देखने मिलेगा cost push inflation economy में आ जाता है इसी reason की वज़े से cost push inflation economy में पैदा होता है और cost push inflation से महंगाई बढ़ती है और तीसरा जो मेरे को लगता है इंडिया में ये सबसे बड़ा factor है जो भी underdeveloped या developing या emerging economy जो अब धीरे-धीरे grow कर रही है हो जितनी भी ऐसी अर्चवस्थाएं होती है इसे बांगलादेश हो गया, इंडिया हो गया वहाँ पर structure धीरे-धीरे बनता है economy का धाचा धीरे-धीरे तयार होता है जैसे इंडिया में agriculture है इंडस्ट्रियल सेक्टर है और सर्विस सेक्टर है अब सबसे जादा अबादी agriculture में है 50% के आसपास population है agriculture में तो technically contribution देश की GDP में है देश की income में सबसे जादा agriculture का होना चाहिए ना पर ऐसा है नहीं service sector जिसका सबसे कम contribution है हमारी population में वो सबसे जादा contribution दे रही है देश की income में देख रहे हो कितनी structural problem है technically तो यही होना चाहिए न जिसमें सबसे जादा population हो सबसे जादा पैसे का योगदान दे और जब सबसे जादा पैसे का योगदान दे रहा है ये sector तब जाके जादा से जादा हमारे देश के अंदर GDP ग्रो करेगी तो एक बहुत अलग situation देखने मिल रही है कुछ bottlenecks है कुछ कमिया है कुछ ऐसी अरचने है जो रोक दे रही है आपको आगे बढ़ने के लिए agriculture में डिजगाइजड unemployment है अभी मैं जब unemployment का topic पढ़ाऊंगा आपको ये concept बताऊंगा इसका मतलब है कि अगर खेत में चार लोग काम कर रहे है तो उसमेंसे अगर आप दो लोग को हटा दो या एक इंसान को हटा दो तब भी खेत का output उतना ही होगा आपके साथ काम कर रहे है तो कुछ खास contribute नहीं कर रहे agriculture में उनको अगर थोड़ा बहुत skill training दे दो skill development दे दो और किसी और sector में डाल दो तो वहाँ से पैसा कमा के आपको देंगे पर पैसा कमा के देंगे ना आपको यही तो बात समझाने की कोशिश करने के ऐसे bottlenecks को ऐसी कमियों को हमें दीरे-दीरे दूर करना होता है कोशिश करनी होती है कि अर्टवस्ता में चीजों के जो shortage है जैसे दवाईयों का rate कोवीड के दौरां कितना बढ़ गया था क्यों? क्योंकि shortage थी oxygen mask, oxygen tank कितने महेंगे हो गए थे क्यों? क्योंकि shortage थी इंडिया में ऐसे structural bottlenecks है जिनको हम दूर कर रहे हैं लास्ट हमने 30 years पहले एक LPG reforms LPG मतलब liberalization, privatization globalization reforms लाए थे 1991 में, मन्मौन सिंग जी उस ताइम पे finance minister थे, नरसिम बाराउ जी इस टाइम पे प्रधान मंत्री से अब हमें LPG 2.0 की जरूरत है, यह हम आगे पढ़ेंगे यह अब दूसरा चरण में reforms होने चाहिए next stage में reforms होने चाहिए ताकि हम agricultural bottlenecks दूर करें infrastructure problems दूर करें ताकि कई बारी shortage of essential commodities जो महत्रपून चीज़ हैं जैसे टॉप, टॉप का मतलब है टमेटो, टमाटर, ओ का मतलब है अनियन, प्याज और पी का मतलब है पटेटो, इनके दाम कंट्रोल कर सके इसके लिए हमने operation greens भी शुरू किया था, कुछ समय पहले operation greens में सरकार 500 करोड का एक fund बनाई है, कि जब भी टमाटर, आलू और प्यास के दाम अचानक से बढने लगे, तब उस टाइम पे सरकार इस fund में से पैसे निकाल कर दूसरे देश से खरीद के लिए आए टमाटर ताकि इंडियन्स की जो दिमांड है वो पूरी कर दे और सस्ती कॉस्ट पे लोगों को टमाटर, आलू, प्यास जो सबसे बेसिक सबजिया है वो अवेलेबल करा है ये essential commodities होती है सरकार essential commodities की shortage को दूर करने के लिए पहले से pre-prepared रहती है और operation green को भी और advance बनाने की कोशिश की जा रही है operation top से total top to total नाम की scheme से, ये top में तो tomato, onion, potato आ रहा था total के अंदर कई सारे fruits आएंगे कई सारे vegetables आएंगे, सबजी आएंगी और उनके बढ़ते वे price को control करने की कोशिश की जाएगी ये बात याद रखेगा तो कुछ exceptional years को छोड़कर इंडिया में ये बड़ी typical problem रही है जिसे structure inflation कहते है या inflation because of bottleneck कहते हैं, infrastructure की कमी की वज़े से कहते हैं, और क्यों shortfall हो क्यों रहा है, क्योंकि हमारे देश में उतनी convenience, उतनी efficiency से चीजों की supply होनी पा रही है demand बढ़ती जा रही है developing economy है, developed economy की तरफ आगे बढ़ रहे हैं, but दिक्कत यह है कि जितनी लोगों की demand है, उतना हम पूरा नहीं करता है इसलिए सरकार को कई बार interfere करना पड़ता है market के अंदर, हमें 1970s, 1980s से ऐसी problem देखने मिल रही है, एक बार structural change, LPD reforms के ततौर पे हम कर चुके हैं, ऐक और बार करने की जरूँद है, इसको ना कई बारी supply side mismatch भी कहा जाता है, इसको supply side under utilization या supply side mismatch भी कहा जाता है, कि demand तो हमारे देश में बहुत जादा है पर supply उतनी नहीं हो पा रही है चीजों की, और क्योंकि supply उतनी नहीं हो पा रही है, तो जैसे property market है अभी लोग जो मकान किराये पर लेना चाहते हैं, वो बहुत जादा है या खरीदना चाहते हैं, वो बहुत जादा है जो बेचने वाले हैं, वो बहुत कम है houses बहुत कम है जिस वज़े से property market में इतने rate बड़े हुए देखने मिलते हैं आपको के लोग कुछ भी अनाप्शना पैसा देकर खरीदने तयार है ठीक है न, 1BH के flat मुंबई के अंदर एक डेढ़ दो करोड का बिक रहा है 1BH के सोचिए एक डेढ़ दो करोड का बिक पर क्योंकि availability इतनी कम है लोग के पास पैसा है, लोग खरीदने तयार है लोन लेके खरीदेंगे पर खरीदना चाहेंगे तो इंडिया में ऐसी problem supply side mismatch आपको काफी काफी time से, काफी समय से देखने मिलती है इस वज़े से इंडिया में बहुत ज़्यादा महंगाई है, question प्रिलिंस में पूछा जा सकता है, mains के अंदर भी आपसे इस पर critical analysis करने के लिए पूछा जा सकता है, सरकार को ऐसे में खर्चा करना पड़ता है, सरकार को कई non developmental areas में भी खर्चा करना पड़ता है और जिस वज़े से economy में inflation बढ़ता है, हमें कोशिश करना है कि इस से हम आगे बढ़े हमारी economy stagnate होके बंध होके ना रह जाए, changes जो भी necessary चाहिए, जो भी बदलाव चाहिए, वो हम लेकर आ सके, तब ही हम necessary changes के माध्यम से हमारी economy में problems को खतम कर सकेंगा, अब खतम कैसे करें problems को because we need proper solutions हमें रास्ते चाहिए, हमें समाधान चाहिए, हमारे देश में बढ़ती हुई महंगाई को control करने के लिए सबसे पहला, समाधान क्या होगा हमें inflation को check करने के लिए, measure करने के लिए कुछ कदम उठाने होंगे, हमें महंगाई रोकनी है, तो supply side problems को दूर करना है, जिसमें, जैसे for example, कई बार क्या होता है, जैसे tomato की, आलू की प्यास की demand बहुत जादा है, और demand supply से काफी जादा है, supply उतनी होनी पारी, कोई बात नी, सरकार बाहर से import कर ला है, बाहर से खरीद ला है इंडिया में अगर उतना जादा quantity में वो चीज available नहीं है, तो उसरे देश से खरीद लो न, दुनिया में बाकी देश हमें बेचना चाहेंगे, या buffer stock maintain करके चला करो, जैसे हम गेहों और चावल का buffer stock maintain करके रखते हैं, cold storage के अंदर go down के अंदर रखते हैं, अब आपको क्या लग रहा है, इंडिया के अंदर अगर कभी भाय चांद फैमाई नाए, खाने पीने की कमी हो जाए, जो सूखा पढ़ता है, अकाल पढ़ता है उस वह से, तो वो अकाल नहीं होगा reason उसके पीछे, उसके पीछे का reason होगा mismanagement by the government, सरकार की तरफ से जो कमी छूट गई है, resources को manage करने के अंदर, वरना सरकार को पहले से go down बनाने चाहिए थे, cold storage बनाने चाहिए थे, cold storage में रखने चाहिए थे products, तभी जाकर जनता को time pay availability मिल पाती इन चीज़ों की, बर आपने buffer stock बनाया नहीं, cold storage बनाया नहीं, warehouse बनाया नहीं, go down बनाया नहीं, तो फिर कहां से आपके पास stop होगा, इसलिए government को infrastructure boost देना होगा, और अगर खुद पैसा नहीं है तो private sector से लो private sector को incentivize करो, बढ़ावा दो, ताकि वो cold storage वो warehouses को create करें, वो storage बंडार के शेत्रों को बढ़ावा दें, और अगर private sector भी इतना ग्रो नहीं हो पा रहा, तो foreign investment allow करो, कि बोलो दूसरे देश से आकर इंडिया में cold storage और go down खोलें, अब उनका क्या फाइदा, उनको उसके बतले में जैसे किराया मिलता है, किसी जमीन का, आप तीन दिन के लिए किसी cold storage में समान रख रहे हो, तो आपको तीन दिन का किराया मिल जाएगा, उनका ये फाइदा होगा, उनको ऐसे पैसे कमाने का मौका मिलेगा, तो इस side में, इस area में बहुत कुछ किया जा सकता है, storage को better किया जा सकता है, transportation को better किया जा सकता है, government अभी कुछ समय पहले national logistic policy लेकर आई थी, last theory लाई गई है, national logistic policy, logistic मतलब transportation, हम चाहते हैं हमारी transportation cost कम हो, हम चाहते हैं जिस cost पे समान distribute होता है, एक जगे से दूसी जगे तर, वो distribution cost कम हो, अब transportation और distribution cost अगर हमें कम करनी है, उसके लिए better infrastructure चाहिए, better roads चाहिए, better distribution network चाहिए, go downs चाहिए, और लोग क्या करें, गलत तरीके से black marketing करने के लिए hoarding ना करें, ऐसे लोगों को रोकना है, hoarding का मतलब समझते हो, लोग अपने go down में artificially price बढ़ाने के लिए समान भर-बर के रख लेते हैं, जैसे मैं मानलो, मैं जहां रहता हूँ, वहाँ पर market से, कल जाकर, आटा पूरा गायब कर दिया रहा है, और market में कहीं भी आटा नहीं मिल पा रहा है, तो लोग क्या करेंगे, कुछ भी extra pay करके उसको खरीदने के लिए तयार होंगे, black marketing में अपना सही योग देंगे, पैसा देंगे, और इस थोक व्यापार, ऐसे तो, आप गलत तरीके से जो कर रहे हो, थोक में चीज़ें रख रहे हो इखटा कर रहे हो, it is not acceptable, hoarding कर रहे हो, it is not acceptable, ये black marketing को बढ़ावा देता है, इसको रोकना चाहिए, जैसे होता है ना, कि कई भी कबार movie की tickets नहीं मिल रही होती है, तो आपको black में मिलती है, काफी महंगी, ठीक है ना, इसी वज़े से मैं जो बात समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, कि government को हमारे देश के अंदर पहले तो production ही बढ़ाने है, कि सबकी जरुवत पूरी हो सके, अगर मान लो 200 तन अनाज की जरुवत है, और सिर्फ produce हो रहा है, 1500 तन, तो 200 तन अनाज उगाने की कोशिश करो, दूसरी बात, better infrastructure, transportation का, distribution का, warehouses का, cold storage का create करने की कोशिश करो, ताकि चीजों का price manage हो सके, ताकि जितनी भी problems चल रही है, economy में, वो दूर हो सके, तो ये पहला solution है, supply side measures का, दूसरा होगा, cost side measures, अरे चीजों की cost अचानक से क्यों बढ़ जाती है, कम करो, सरकार अचानक से tax बढ़ा देती है, हमारे देश के लिए बहुत ज़्यादा government के पास होना चाहिए, हमारे welfare के लिए government बहुत ज़्यादा मात्रा में इकटा करे, तो it's important that government earn as much as possible, जितना ज़्यादा tax कमाए, सोचो ना, जो road बन रही है, जो hospital बनने है, जो school बनने है, जो college बनने है, वो हमारे tax के पैसे से है, ठीक है, तो अगर tax हम नहीं भरेंगे, तो सरकार के पैसे पैसा कहां से आएगा पठा, ऐसा ना हो कि tax का पैसा ब्रश्टा चार के लिए जा रहा है, ineffective चीजों के लिए जा रहा है, बलकि उसको सहीट areas में, necessary areas में use किया जाए, ताकि आम जनता की जरूरत है, पूरी हो, चीजों के जो price बढ़ते हैं, चीजों की जो कीमत बढ़ती है उसका नुकसान आम जनता का ना हो tax बढ़ने की वज़े से ऐसा ना हो कि गरीबों को उसका नुकसान उठाना पड़े अमीरों के उपर से tax ले, सरकार गरीबों में बाटे, इसके लिए सरकार को काम करना चाहिए, so that poor people can be benefited, somebody who does not have income, can't pay taxes, सीदिसी बात है, तो taxes में छूट मिलनी चाहिए, long term के अंदर, production process को बढ़ावा देने के लिए, technology को बढ़ावा देने के लिए, innovation को बढ़ावा देने के लिए, आपको देखने मिलेगा हमारे देश में, cost side measure, cost side measure का मतलब मानलो आप एक नई technology क्रियेट करना चाहते हो, पर वो बहुत महेंगी है, कोई नहीं create कर पाएगा, कोई उसका इस्तमाल नहीं करेगा, जब वो technology सस्ते rate में available होगी, कम rate में available होगी, तब ही लोग उसे खरीद पाएगे, जैसे for example, 4G network, आज जियों ने, हर इनसान के हाथ में, एक 4G mobile phone available करा दिया, 3G वरना 4G तो available करा दिया, कैसे, कि उसका rate कम हुआ, उसके prices कम हुए, और आम जनता फिर उसे afford कर पाई, हाँ या न, ऐसा हुआ के नहीं हुआ, तो ये तो government की responsibility सेम तरीके से बनती है, कि government अलग अलग चीजों को लोगों के हाथों में available कराने के लिए, price control करने के लिए technology को बढ़ावा दे, और technology को जनता के हाथों ले जाने की कोशिश करें, जैसे एक और कुछ चीज़ा बताता हूँ मैं आपको, high speed rail चला करेगी कुछ समय के बाद, hydrogen train और hydrogen buses चला करेंगी कुछ समय के बाद, ये नई technologies देखिए आई गए, इंडिया में आएंगी या दुनिया में आएंगी, 5G हमारे देश में जगे जगे पे मुहिया कराया जाएगा, these are the new technologies which are going to come in इंडिया, अब technology को जब बढ़ावा दोगे तो जो बढ़ती कीमते हैं, जो price बढ़ते जाते हैं, अलग-अलग चीज़ों के, वो कम होते रहेंगे, better technologies, when and when, government promotes this, सरकार जब उन्हें बढ़ावा देती है, तो ultimately महँगाई कम होती है, जब ज़्यादा technology को boost दे, कम से कम दाम में जन्ता को available कराने की कोशिश करे, production process सुद्र, तब जाकर cost side measures होने की वज़े से, सुधार होने की वज़े से, देश में महँगाई कम होती है, cost चीज़ों की कम होती है, अच्छा, अब देखिए एक और चीज़ सुनिया, हमारे देश में दो तरीके की economic policy है, एक है आपकी monetary policy और एक है आपकी fiscal policy, यह हम अलग से chapters में पढ़ेंगे, तो आज इन points को मैं नहीं बता रहा हूँ, आज इन points को मैं नहीं पढ़ाऊँगा, मैं आपको बता रहा हूँ, economic policies दो टाइप की है, एक होती है आपकी monetary policy, यह कौन चलाता है, monetary policy RBI के दोरा manage की रहाती है, कौन? Reserve Bank of India, काम क्या होता है, हमारी economy में, money supply को मैं MS लिख रहा हूँ, यह आपर increase या decrease करने का काम करती है, यह economic policies, money supply को increase या decrease करने का काम करती है, economic policies दूसरी होती है, आपकी fiscal policy, राज कोशिय नीती monetary को मौदरिक नीती कहते हैं, और fiscal policy को राज कोशिय नीती कहते हैं, यह चलाती है, ministry of finance आपके उपर tax लगाके, आपके लिए सरकार हर साल budget बना कर यह policy चलाती है, जरुवत पढ़ने पर आपके लिए ज़ादा पैसा खर्षती भी है, government आपके लिए अलगलब schemes भी लेकर आती है, और जो scheme बिकार हो गई है, जिनकी जरुवत नहीं है, आज के इस समय में, उनको हटाया भी जाता है, जरुवत पढ़ने पढ़ने, आई बात समझ में yes or no, तो यह दो policies होती हैं, आप इन दोनो policies का इस्तमाल करके inflation control कर सकते हो, वो कैसे, वो हम monetary policy और fiscal policy का जब chapter पढ़ेंगे, तब इसको बहुत डीटेल में, बहुत विवरण के साथ पढ़ेंगे, तब तक के लिए, मैं बस यही कहूंगा, कि आप इंतजार करें, monetary policy tight करनी होती है, expansionary और contractionary monetary policy होती है, और ऐसी fiscal policy tight करनी होती है, अलग-अलग type की monetary policy होती है, तो जब हम पढ़ेंगे इसके बारे में, I'll discuss it with you, अब देखे, चार type के inflation, दुनिया में होते हैं, four type of inflation, main type, सबसे main type के, आप इस photo में क्या देख पा रहे हैं, मैंने ना inflation के categorization को, आपके लिए असान term में डाल दिया है, सबसे पहले है creeping inflation, चोर घर में चोरी करने आता है, तो बहुत तेज उचलता पूटता है, और भागता रहता है, फुदकता रहता है, या बहुत धीरे-धीरे, कदम-कदम रख कर, आगे चलता है, क्या होता है, क्या है आपके साब से, when a thief tries to steal something, does he run incessantly, or does he walk very mildly, क्रीप बेसिकली, such person creeps, ऐसा कोई व्यक्ती है, तो धीरे-धीरे, कदम-कदम रख कर, आगे चलता है, यह low inflation है, mild to low inflation है, इस आप क्या सकते हैं, जहाँ पर, इस चोर की स्टोरी से, आप समझ पारे हैं, जब अर्च वहस्था में, एक साल में, चीजों के दाम, 3% या उससे कम बढ़ रहे हैं, मतब कल को कोई चीज, पिछले साल 100 की थी, इस साल 101 की है, या 102 की है, या 103 रुपे की है, तो एक creeping inflation, या mild inflation की category में, आता है, here है, yes or no, दूसरी बात, और yes or no, पूछा करो, तो बता दिया कर रहे हैं, दूसरी बात, second category है, आपकी walking inflation की, creeping में, धीरे धीरे आप, कदम कदम रखके चल दें, वाकिंग में, नॉर्मल जैसे चलते हैं, या ये zombie की photo देख रहे हो, zombie कैसे चलता है, ऐसे, ऐसे करके, I am sorry for the, very idiotic description of the whole thing, but I hope you have understood, how a zombie walks, दीरे दीरे चलता है, भागता नहीं है, दीरे दीरे चलता है, इसी से आप inflation की speed को, अनुमान लगा सकते हो, कि जब कोई चीज, लग से पिछले साल 100 की थी, इस साल 105 की हो गई, या 110 तक हो गई, 10% तक, from 3 to 10%, 10% तक, अगर आपको महँगाई का impact देखने मिल रहा है, तो आपको देखने मिल रहा है, कि इस तरीके से, there is walking inflation, पर inflation हमेशा इतना धीरे थुटना चलता है, कई बार 10% से 10%, 20%, 30% भी हो जाए, मालोगा inflation और बढ़ने लगा, 10% के बाद सरकार के लिए, एक alarming situation आ जाती है, कि अब चिंता करने की दरवफ़त आ गई है, महँगाई तो बहुत जादा बढ़ने लगी है, फिर क्या करोगे, गवर्मेंट के लिए अगर 10% से जादा inflation बढ़ती है, it is a very difficult situation, इंडिया के अंदर हम तो कहते हैं, कि 2 से 6% के बीच में महँगाई रहे, साल की एक एर में 2% minimum increase हो, और 6% maximum increase हो, इससे जादा increase ना हो, अगर इससे जादा increase होगा, तो हमारी economy पर बहुत जादा negative impact आएगा, और negative impact आएगा, तो हमारी economy long term में survive नहीं कर पाएगी, आगे बढ़ नहीं पाएगी, इसी लिए तो हम basically, इस तरीके के inflation को देखते हैं, जिसको कहा जाता है, galloping inflation, इसको भी 2 पार्ट में break कर देता हूँ, 10 से 20% को मैं कहूँगा running, और 20% से जादा को मैं कहूँगा galloping, अगर 20% से जादा होगा, रणिंग मतलब जैसे यूसेन बोल्ट भागता है, सबसे पहले एक चोर धीरे धीरे चल रहा, फिर एक जॉम्बी थोड़ा तेस्ट चलने लगा, फिर एक परसन भाग रहा है, स्प्रिंट कर रहा है, फिर उसके बाद एक घोड़े को imagine करो, हो कि वो फुदक-फुदक के भाग रहा है, आप ये चीज़ imagine करोगे, तो इन टाइप अफ इंफलेशन को याद रख पाओगे, सबसे पहले था creeping inflation, फिर था walking inflation, अब है running inflation, रणिंग के बाद आता है galloping, galloping मतलब फुदक ना, जैसे गोड़े फुदकते हैं ना, फुदक-फुदक के तेज भागते हैं, अब युसेन बोल से तो तेज ही भाग सकते हैं horses, तो ये आपका आएगा in the category of galloping inflation, when the price increase by more than 20% in a year, 20% से भी जादा मतलब extraordinarily high rate of inflation है, मैं तो को बहुत जादा high rate of inflation है, जब inflation rises up to 20% और more, purchasing power इस टाइम पर चीजों की बहुत कम हो जाएगी, purchasing power कम होने का मतलब है, कि मान लो महंगाई बहुत बढ़ गए, जो चीज अब तक आप कम price पर खरीदते थे, कम rate पर खरीदते थे, अब वो आपको जादा rate पर मिल रही है, और मैंने पहले भी बताया कि inflation से सीधा purchasing power पर impact आता है, और purchasing power पर क्योंकि impact आ रहा है, लोग खरीद नहीं पाएंगे, जो गरीब हैं, वो लोग afford नहीं कर पाएंगे, इससे देश की macro economic stability बहुत जादा impact होगी, देश की पूरे देश level पर, country level पर, इंडिया level पर, खुद ही सोचो क्या होगा, इतनी महंगाई बढ़ गई है, गरीब इंसान afford नहीं कर पाएंगा, पैसे की value खतम होती जाएगी, लोग कहते हैं न, हमारे टाइम पर घी आता था 10 रूपे किलो, आज 500-600 रूपे किलो चल रहे है, क्यों क्योंकि पैसे की value धीरे धीरे खतम होती गई है, क्यों क्योंकि inflation रहा है हमारी अर्फिवस्ता में, ये बात याद रखेगा, इतना clear है सबको, yes or no, इतना तो clear होगा सबको, yes or no, next, moving ahead, आगे चलते हैं, next है आपका hyperinflation, hyperinflation मतलब अब तो उमीद छोड़ दो, वो अभी थोड़ देर पहले मैंने आपको जिम्बाब्वे का note दिखाया था न, ये hyperinflation का नतीजा था, hyperinflation की वरे से ऐसे होता है, महीने का 50%, साल का 500%, 600%, 1000% inflation बढ़ रहा है, सोचिए, ऐसा किसी देश में होता है क्या, हुआ है, वेनेजुएला में हुआ है, ऐसा हुआ है वेनेजुएला के साथ, ऐसा हुआ है वेनेजुएला नाम के देश के साथ, जिम्बाब्वे के साथ, hyperinflation, जिम्बाब्वे के साथ, hyperinflation, जहां पर पैसे की value ही दीरे-दीरे खतम होती गई आप समझ सकते हैं यह अलग-अलग types of inflation है जो मैंने इस picture के माध्यम से समझाए है अब यही मैं एक बाद theory बता दू सबसे पहला type of inflation है low inflation जिसे आप creeping inflation भी कहते हैं यहां पर single digit में 3% तक जो महंगाई बढ़ रही है बहुत दीरे-दीरे बहुत gradually बहुत slow तरीके से महंगाई बढ़ रही है यह आपका low inflation की category में आता है creeping inflation इसे कहते हैं single digit growth in the inflation level low inflation takes place in a longer period and the range of increases usually in single digit single digit मतलब 3%, 4% like that उसके बाद आपको मैंने दिखाया super fast inflation जो की galloping inflation था double digit, triple digit, 20%, 100%, 200%, 500,000, 2000% inflation बढ़ रहा है कई सारे Latin American countries, Argentina, चिली, ब्रादील पहले पेश इसको face कर चुके है Venezuela और Zimbabwe ने कुछ समय पहले इसे face किया है और भी कई सारे अलग-अलग type के inflation होते हैं जैसे घोडे के कूदने को आप hopping या galloping कहते हैं तरीके से अगर 20% से जादा महगाई बढ़ रही है आपकी तो इन तरीके से अलग-अलग तरीके से आप inflation को बता सकते हैं inflation को define कर सकते हैं अलग-अलग books में इसकी अलग-अलग definition देखने मिलती है इन पर सवाल आप से कभी भी पूछा नहीं जाएगा आप से ये पूछा जा सकता है कि मैसे सबसे जादा inflation दी क्या है तो अब तब जाकर इसका answer करें जैसे for example walking inflation को कुछ किताबों के अंदर trotting inflation भी लिखा है trot करना मतलब चलना अंग्रेजी का एक शब्द है trotting inflation ठीक है ना अब अंग्रेजी का एक शक है walking को trotting भी कहते हैं अंग्रेजी का एक word है it's a English word only running को कई बारी run away कहते है run away inflation या running inflation तो अलग-अलग शब्द है define करने के लिए अलग-अलग किताबों में अलग-अलग तरीके से देखने मिलेंगे मेरे को जो लगता है सबसे important जिस पर topic बन सकता है question बन सकता है वो है hyper inflation अगर 100 साल पहले का आपको चित्र याद है जो जर्मनी में हुआ था World War I में हारा हुआ जर्मनी की currency होती थी डॉइश मार्क धीरे-धीरे उसकी value खतम होती गई इतनी ज़्यादा महंगाई थी आर ये बात समझ मैं इतना ज़्यादा inflation था और इतनी ज़्यादा महंगाई इतने ज़्यादा inflation की वज़े से economy उनकी बहुत negatively impact हुई और ज़्यादा currency print करनी पड़ी और जितना note print करा जितने note चापे उतनी महंगाई और बड़ी और ये बहुत ज़्यादा negatively impact करती है किसी भी देश को किसी भी देश के prices को millions के अंदर, billions के अंदर, trillions के अंदर note चापने पड़ते हैं जैसे Zimbabwe में आपको देखने मिला क्यों? क्योंकि रातो रात बे लगाम तौर पर चीजों के दाम बढ़ रहे है तो बे लगाम बड़े चीजों के दाम इई बात याद रखेगा इना वेरी, बे लगाम वे ठीक है? चलो, आगे चलें आगे दो concept मैं आपको बताना चाहता हूँ वो है headline और core inflation के आपको types of inflation समझ आ गए अब हम देखेंगे दो type के और दो inflation के types और एक है आपका headline inflation और एक है आपका core inflation headline inflation का मतलब है कि आप जब अख़वार में देखते हैं कि महंगाई इतने प्रतीशत से बड़ी headline आती है न्यूस्पेपर में कि महंगाई देखो कितने से बढ़ गई जो ये complete data देते है complete detail देते हैं कि कि कितनी अर्चरस्था में महंगाई बढ़ गई पर क्या होता है न दो चीज़ें ऐसी है जिनके price बहुत ज़्यादा volatile है बहुत ज़्यादा unstable है uncertain है और बहुत ज़्यादा volatile एक है food किसी साल अच्छी नहीं होगी चीज़ों के खाने पीने की चीज़ों के दाम बढ़ जाएंगे fuel क्योंकि हम दूसरे देशों से Middle East से खरीदते हैं Iraq, Syria Iran Saudi Arabia, UAE, Kuwait, Oman Qatar खरीदते हैं हम Russia से price fix नहीं है कभी ज़्यादा मिल सकता है कभी कम मिल सकता है अभी OPEC Oil Producing and Exporting Countries OPEC ग्रुप है यह Oil Producing and Exporting Countries का उन्होंने फैसला लिया कि production कम करेंगे तेल का ताकि ज़्यादा दाम पर बिख सके अब इंडिया इसमें क्या कर सकता है हाँ वो Saudi और अलग-अलग Countries कह रहे हैं हम कम तेल निकालेंगे ताकि ज़्यादा भी तेल हो ज़्यादा दाम पर बीच सके ठीक है ना अब अच्छा पूछा है सर How inflation demerits the value of money पहली क्लास में बताया था भाई कहां रहते हो तुम पहले क्लास में बताया था कि महंगाई जादा होगी अरे यार सीधे सी दिमाग लगाओ न कि कोई food item आपका 50 रुपे किलो आपको मिलता था आप 500 रुपे में खरीदते थे 10 किलो आज rate बढ़ गए हैं उसके 100 रुपे किलो हो गए हैं आज आप सिर्फ 5 किलो खरीद पाओगे तो value of money कम हुआ के नहीं हुआ कि उसी 500 के नोट पहले जब 10 किलो मिलता था आज सिर्फ 5 किलो मिल रहा है purchasing power खरीदने की शमता कम होई के नहीं होई core inflation में inflation में से food और fuel के दाम हटा दिये जाते हैं सिर्फ core चीजों के दाम देखे जाते हैं headline में जुडा हुआ होता है core में minus हो चुपा होता है headline में total inflation देखते हो और चहसता में कुल महंगाई कितनी है अरे यार जहां पे आप food और fuel के unstable prices को देख रहे हो instability को देख रहे हो it is not going to present an accurate picture क्योंकि वो तो कभी भी बढ़ जाता है और कभी भी घट जाता है अब ऐसी चीज़ें देखो जो normal day-to-day basis पर हम use करते हैं except food, except fuel इसके लिए core inflation देखना ढूनना जरूरी होता है इसलिए core inflation find करना जरूरी होता है किसी भी अर्थ विवस्था के लिए अब समझ गए फरक क्या है core और headline inflation में फिर से बोलो headline inflation, total inflation है सारी goods and services जो बिकी है एक economy में उनके prices आप headline inflation में देखते हो headline मतब जो अखबार की headline बनते है जिसमें हर goods and service मतब पूरी basket of goods and service आप देखते हो consumer price index के माध्यम से इंडिया में CPI के माध्यम से headline index, headline inflation देखा जाते है और ये question prelims में पूछा जा सकता है कि इंडिया में headline inflation WPI के हिसाब से होता है गलत it is through consumer price index और मैं कह रहा हूँ कि आप देखिएगा इस पर सवाल बहुत असानी से पूछा जा सकता है बन सकता है आगे चला है, दूसरी बात core inflation के अंदर आप वो value हटा देते हो accurate picture को देखने के लिए सही सतर्क और current contemporary picture को देखने के लिए इसको non food, non fuel inflation भी कहा जाता है क्यों? क्योंकि आम चीजों के दाम में से कच्चे तेल के दाम हटा दिये जाते हैं खाने पीने की चीजों के दाम जो बहुत ही unstable हैं हटा दिये जाते हैं इसलिए headline और core inflation का concept आपको देखने मिलता है ये बात याद रखेगा इस चीज़ को please याद रखेगा आगे और भी कई सारे miscellaneous concepts हैं एक एक करके इनके बारें बात करते हैं core inflation तो आप समझ गए next concept है आपका reflation का next concept है आपका reflation का reflation क्या होता है बहुत असान है concept बहुत easy है देखो आपको क्या देखने मिल रहा है इस graph में कि चीजों के दाम कम हो रहे थे देखने मिल रहा है yes or no एक dip आ रहा है economy दीरे दीरे negative growth की तरफ जाने लगी और फिर वापस growth बढ़ने लगी चीजों के दाम prices of commodities दीरे दीरे कम होने लगे और वापस बढ़ने लगे ऐसा क्यूं हुआ अपने आप जादू से हो गया नहीं government जब किसी भी देश में fiscal stimulus दे जिसे हम double whammy of inflation कहते है double whammy double whammy दो धारी तलवार हिंदी में इसे कह सकते है मैं चाहता हूँ मेरे देश में growth है, concept समझो prelims में पूछा जाएगा मैं क्या करूँगा, मेरे देश में growth है चलो कोई बात ने, एक काम करते है loan less interest rate पर कम available कराते है पर होगा तो जादा से जादा लोग खरीदना चाहेंगे हाँ या ना अफकोर्स खरीदना चाहेंगे बिलकुल खरीदना चाहेंगे और जब लोग जादा loan लेना चाहेंगे, लोग चीज़ें करना चाहेंगे बिसनिस करना चाहेंगे लोग लोन लेकर कहां पैसा लगाएंगे या तो business के लिए उसमें इंबेस्ट करेंगे या तो अपने personal consumption में इंवेस्ट करेंगे खर्चा करने के लिए, घर खरीदेंगे गाड़ी खरीदेंगे, बाइक खरीदेंगे मुबाइल खरीदेंगे अब इससे क्या होगा इससे मार्केट के अंदर पैसा जादा पहलेगा क्योंकि लोग खर्चा जादा कर रहे है तो लोगों के पास पैसा जादा हा रहे है बिजनिसेज में पैसा लगाया जा रहे है प्रॉफिट जादा कमाया जा रहे है तो लोगों के हाथ में पैसा जादा आ जाएगा, पैसा भी दे दिया मैंने लोगों के हाथ में अब लोगों के हाथ में पहले से जादा पैसा आ गया, जो चीज मान ली जिख सौर रुपे कि थी original है आज वो देड़ सो रुपे में भी खरीद सकते हैं हो सकता है कल वो 500 रुपय में भी खरीद पाएं मतलब लोग अब afford कर सकते हैं महेंगे rate पर खरीदना भी और मान लो 500 का available है तो उस पर भी खरीदने तयार है और जब लोग ऐसे खरीदने तयार है बिकोज उनके पास पैसा जादा आगए उनकी purchasing power बढ़ गई है उनके पास पैस होने बेचने के लिए right too much money chasing too few goods to few goods अब लोग के पास पैसा बहुत है खर्चने के लिए चीज़ों के दाम बढ़ने लगेंगा दामबढ़ने लगेंगे तो सरकार उसे रोकने के लिए क्या करेगी government भी तो कुछ ना कूछ करेगी कुछ ना कुछ असर इस चीज़ का होगा, गवर्मेंट क्या करेगी, इस situation में interest rate बढ़ा देगी, जो चीज़ आपने interest rate कम किया था बढ़ाना पड़ा, और interest rate बढ़ाती जाएगी, बढ़ाती जाएगी, जब तक महंगाई control में आना आ जाए, अब businessmen जाएंगे loan लेने के बचेगा नहीं तो हम business में लगाएंगे क्या, हम अपने workers की, employees की salary नहीं निकाल पाएंगे, हम अपने जरूरत के basic खर्चे नहीं कर पाएंगे, और जब salary तक नहीं निकाल पाएंगे, लोगों को नौकरी से निकाला पड़ेगा, देश में income नहीं बढ़ेगी, और उससे growth त हमेशा यह चुनौती रहती है, कि growth को focus किया तो inflation बढ़ेगा, inflation को focus किया तो growth बढ़ेगा, तो एक balance situation धून पाना बहुत मुश्किल है, कहने में असान लगता होगा, it is very difficult, rather कोई ऐसी fixed balance situation है इने, impossible है, और इंडिया को आज के time में growth पर focus करना पड़ रहा है, इसलिए थोड़ या inflation, पर दिक्कत यह है कि हमारे देश में गरीबी बहुत है, standard of living आम जनता की नहीं बढ़ पा रही है, jobless growth है, आपको क्या लग रहा है, देश की growth हो रही है, तो नौकरिया भी बढ़ रही है, ना जी ना, नौकरिया नहीं increase हो रही है, unemployment rate बढ़ रहा है, और यह main question पूचा जा चुका है, that there is jobless growth in India, चीजों के दाम बढ़ रहे है, गरीब लोगों के लिए unaffordable होता जा रहा है, खाने पीने की चीज़ें available नहीं है लोगों के लिए, rich are getting richer and poor are getting poorer, inequality है, इस वज़े से यह problem है इंडिया के लिए, कि थोड़ी growth को बढ़ावा देने के लिए, थोड़ा inflation अगर बढ़ भी जाए तो दिक्कत नहीं है, बट गरीबों का क्या, उनके लिए कैसे करें, और government की distribution, प्रणाली system, distribution system इतना अच्छा नहीं है, कि गरीबों तक सारे resource पहुंचा दे, हम देखें गरीबों के लिए कितनी scheme चलाते है, PM किसान योजना, किसानों को 6000 रुपे साल जाता है, कितना पैसा corruption में चला जाता है, कितना पैसा waste हो जाता है देश का, इसे लिए बड़ी problem रहती है, कि growth और inflation को इससाथ manage कर पाना बड़ा मुश्किल है, और सरकार कोशिश करती है, कि जब देश की income एक level से नीचे आ जाए, तो loan सस्ते rate पर provide किया रहे, monetary policy expansionary हो, fiscal policy expansionary ह tax में छूट दी जाए, लोग के हाथ में पैसा हो खर्चने के लिए, यह जब हम monetary policy और fiscal policy पढ़ेंगे ना तब पताऊंगा, तो इसे reflation कहते हैं, कि महंगाई कम होती जा रही थी, चीजों के दाम कम होते जायते, वापस उन्हें उठाने की कोशिश करी है, this is what reflation is, लिखा है government खुद expenditure करने लगती है, government tax कम कर देती है, government interest rate कम कर देती है, government चाहे उधार लेती है, पर जनता की भलाई पर खर्चती है, चाहे जादा नोट चापने पड़े, जनता की भलाई पर खर्चती है, चाहे लोग की salary बढ़ानी पड़े, पर जनता की भलाई पर खर्चती है, और कभी भी प्राइज बढ़ जाते हैं, जब प्राइज अचानक से कम हो गया है, उनको वापस आप नॉर्मल सिटुएशन पर ला रहे हो, रिसेशन से बाहर ला रहे हो, तो वो रीफलेशन कहा जाता है। आपकी प्राइज बढ़ने लगे, बेरोजगारी बढ़ने लगे, दूसरी प्राइज इंफलेशन भी बढ़ने लगे, अब सरकार इतना बुरा फस जाती है, ऐसी सिटुएशन में, कि अगर अनिम्प्लाइज बढ़ रही है, पहले तो बिजनेसमेन को बुलाएगी, पूछे लोन लेके पैसा ही खटा गरो, लोगों को जॉब पे रखो, प्रॉफिट कमाओ, इम्प्लॉइमेंट भी बढ़ेगा, और ग्रोथ भी आएगी, बट फिर जब महंगाई बढ़ने लगती है, क्योंकि इसका इम्पैक क्या होता है, लोगों के हाथ में पैसा आने लगता है, और जब too much money is in the hands of people, जब बहुत पैसा लोगों के हाथ में होता है, तो जादा से जादा चीज़े है, जादा से जादा प्राइस पे खरीद सकते हैं, और इस वज़े से आपको inflation बढ़ते हुए देखने मिलता है, और जब inflation बढ़ता है, महंगाई बढ़ती है, तो सरकार को वापस interest rates बढ़ाने पड़ते हैं, लोन लेना महंगा बनाना पड़ता है, क्योंकि हर इनसान लोन ले रहा है, पैसा आ रहा है, खर्चा कर रहा है, महंगाई बढ़ रही है, तो सरकार तो फस जाती है पूरी तरीके से, कि या तो unemployment को control करे, या तो inflation को control करे, अरे करे तो किसक नौकरी से निकाला जा रहा है, बेरोजगारी हो रही है, और देश की growth नहीं बढ़ पा रही है, देश की growth नहीं बढ़ेगी, तो नहीं jobs नहीं create होंगी, और पूरा ये circle में घूमता रहेगा, एक circle बन जाएगा, इसे stagflation कहते हैं, ऐसी situation जहां पर अर्थ विवस्ता में मह महंगाई है, मुद्रा स्फिती है, unemployment भी साथ साथ आपको देखने मिल रहा है, लोगों को लगता है कि अगर महंगाई होती है, तो unemployment बेरोजगारी नहीं होती, बेरोजगारी होता है, तो unemployment नहीं होता है, ऐसा नहीं है, इससे पहले मैं आपको एक curve, एक graph दिखाना चाहता हू एक बड़े famous economist है, फिलिप्स उनके द्वारा दिया गया था, इसे उनके ही नाम पर रखा गया है, फिलिप्स कर्व, बहुत simple है, बिल्कुल मुश्किल नहीं है, बस सुनना मेरी बाद ध्यान से, फिलिप्स कर्व दो चीजों का रिष्टा बता रहा है, और ये UPSC के अलग- फिलिप्स कर्व talks about relationship between two things, inflation and unemployment in the economy, अर्थियस्ता में एक तरफ महिंगाई और एक तरफ बेरोजगारी, अब कम कैसे करें दोनों को, इंफलेशन भी और इंफलेशन को भी कम करना है, और बेरोजगारी भी कम करनी है, फिलिप्स कर्व ने कहा एक रिष्टा है, एक रिष्टा इस प्रकार है कि inflation को आप यहाँ पर plot करते हो, unemployment को यहाँ पर show करते हो, graph है ना, तो graph में तो यही show करोगे, कहा जाता है जब अर्थ विवस्ता में महंगाई बहुत जादा है, चीजों के दाम बहुत जादा बड़े हुए, तो businesses उस ताइम पे समान बेच बेच कर पैसा क्योंकि चीजों के दाम बढ़ गए है, मैं आज तक कोई चीज 100 रुपे की बेचता था, जो मार्केट में 125 की बिक रही है, तो मेरे पास 25 रुपीज एक्स्ट्रा आ रहा है, जादा पैसा आ रहा है, अब उस पैसे को मैं reinvest करूँगा अपने business में, जिससे मैं growth के लिए करेंगी, तो inflation और unemployment के बीच में एक inverse relationship है, एक ultra रिष्टा है, जहां पर inflation अगर बढ़ता है, महंगाई अगर बढ़ती है, तो unemployment कम होता है, ऐसा फिलिप्स के द्वारा कहा गया, फिलिप्स ने कहा है, इसका ultra भी possible है, जब inflation बहुत कम हो जाएगा, महंगाई बहुत कम हो जाए अब बहुत धीरे धीरे घूम रहा है, क्या गाड़ी आगे बढ़ पाईगी, जादा तेजी से तो आगे नहीं बढ़ पाईगी, धीरे धीरे घूम रहा है, पहले इट वोज़े से क्या है, एकॉनमी में पैसा सर्कुलेट नहीं हो रहा, लोगों के पास पहले से जादा income न अगर कम होगी, रिड्यूस होगी, तो बेरोजगारी बढ़ेगी, लोगों की जॉब चली जाएगी, क्योंकि बिजनसमेन के पास खर्चने के लिए पैसा नहीं है, शॉप नहीं चला पाईगे, फैक्टर नहीं चला पाईगे, इंडस्ट्री नहीं चला पाईगे, और को देख लो, या तो इंफ्लेशन बढ़ा लो, या तो आप अनिम्प्लॉइमेंट को मैनेज कर लो, देर इन इंवर्स रिलेशन्चिप, एक बढ़ेगा तो दूसरा घटेगा, बेरोजगारी कम होगे, यह कॉंसेप्ट इनके दौरा दिया गया, कम इंफ्लेशन, जादा अ इलिप्स थे, जिन उनके द्वारा ये थियोरी दी गई, उनको बहुत जादा पॉपुलर किया गया, इस वज़े से पूरी दुनिया में की, देखो इतनी बढ़िया थियोरी दी है, 1960s के बाद दुनिया में पर अलग-अलग देश समझ गए, कि ऐसा जरूरी नहीं है, अनि इंफलेशन को भी थोड़ा-थोड़ा साथ-साथ मैनेज किया जा सकता है, पर अनिम्प्लॉइमेंट एक ऐसी सिचुएशन है, जिसको आप रियल टाइम में फाइट करो, देन यू केन रिड्यूस इट पर्मनेंटली, अर्बी आई अलग-अलग देशों के जैसे इंडिया में Reserve Bank है, RBI, Federal Bank है इंडिया का, एक तरीके का इंडिया का Central Bank है, दुनिया में Central Bank की जिम्मेदारी है, इंफलेशन से लड़ना इस प्रकार, इंडिया में भी RBI 2-6% के बीच में महंगाई को कंट्रोल करना ही कोशिश करता है, हमने शुरुआत में इस concept को true माना, बट दो अमे treatment, इन्होंने बहुत बढ़िया concept दिया और इस चीज़ को negate करने की कोशिश करी, इस चीज़ के खिलाफ बोलने की कोशिश करी, इन्होंने कहा कि inflation and unemployment के बीच का यह जो trade-off है या तो एक चीज़ को focus कर लो या तो दूसरी चीज़ को, यह सिर्फ short term में है, long term में हर चीज smooth हो करती है, long term में जादा महंगाई होना, जादा inflation होना बहुत जादा negative है, क्या आप कह रहे थे ना कि inflation बढ़ा दो, महंगाई बढ़ा दो, और बेरोजगारी कम हो जाएगी, अरे भाई गरीबों का क्या होगा, जो basic resource भी नहीं खरीद पाएंगे, बढ़ी हुई महंगाई की व बढ़ती जाएगी, अमीर, अमीर होता जाएगा, गरीब, गरीब होता जाएगा, और necessary चीज़े नहीं खरीद पाएगा, गरीब, इस वज़े से आपको देखने मिलेगा, कि negative impact होगा, poor people के life के ओपर, अगर inflation जादा समय तक, जादा time period तक किसी भी economy में चलता है, क्योंकि लो पैसा खर्च रहे हो, उसकी value भी तो गाया बोरी है, आपको क्या लग रहा है, महंगाई बढ़ रही है, तो सिर्फ आपके लिए बढ़ रही है, बाकी सब के लिए बढ़ रही है, everybody faces the brunt, सब को नुकसान जहिलना पड़ता है, कि अगर 20,000 रुपे में कोई महीना चला लेता है, कि कम हो, और इस वजए से फिलिप्स कर्व के बीच का रिष्टा उन्होंने कहा, कि लॉंग टर्म के अंदर, inflation और unemployment के बीच में रिष्टा एक्जिस्ट ही नहीं कर रहा, लॉंग रन के अंदर, वो तो देश की, Reserve Bank of India जैसे है, Fed जो Central Bank है, वही policy बना कर, inflation को control कर सकती है, कि unemployment rate को minimum level पर रखा जा सके, बिना inflation को बढ़ाए हुए, बिना महंगाई को बढ़ाए हुए, non accelerating inflation rate of unemployment होना चाहिए, मतलब inflation ना बढ़े, बट बेरोजगारी कम होती रहे, rate of unemployment कम होता रहे, ये बात याद रखिएगा, और जब rate of inflation कम होता रहेगा, नैरू को मैं अलग से आग unemployment पढ़ेंगे, ये concept होता है पूरा एक, अभी बस इतनी बात समझ लो, कि ये concept सिर्फ short term में चल सकता है, long term में नहीं चल पाएगा, और ये जो relationship था न, ये जो ultra रिष्टा था, inverse relationship फिलिप्स कर्प का, इडिया ने भी इसको follow करना छोड़ दिया, कि हम समझ गए, कि short term में है, long term में नहीं है, इसलिए economy को अगर long term में आगे बढ़ाना है, तो consistently inflation को manage करना होगा, महंगाई को, मुद्रा स्फिती को manage करना होगा, अब stagflation बताये था आपको मैंने, कि जब inflation होता है, तब unemployment भी होता है, फिलिप्स कर्प क्या कह रहा था, inflation बढ़ा, unemployment घटा, है न, stagflation क्य कह रहा है, inflation बढ़ा, unemployment भी बढ़ा, और economic situation इससे खराब हो जाएगी, पहला पहली बार, पहला पहला अगर कोई episode बताओं, जहां पर दुनिया में, stagflation देखने मिला, 1970s में, अमरीका की अर्थयस्था में, unemployment rate काफी जादा था, 6% के आसपास, महंगाई थी 7% के आसपास, inflation 7 के आसपास था, कई सारे American countries, America के और European countries के अंदर आपको देखने मिलेगा, और problem क्या हो रही थी, problem यह हो रही थी, कि जैसे यसे महंगाई बढ़ रही थी, वैसे वैसे, बेरोजगारी भी बढ़ रही थी और growth कम हो रहा था, उपर से तेल की कीमते महंगी होती जा रही थी, द दौरान और COVID के कुछ समय बात तक यही problem सामना कर रहा है, क्योंकि युक्रेन, रशिया वार चल रही है, supply chain breakdown हो गया उस वज़े से, inflation बहुत जादा है, unemployment बहुत जादा है, और growth उतनी होने रही जितनी expect कर रहे हैं, बलकि पूरी दुनिया आज recession या मंदी का शिकार होने जा रही है, जब दो quarter तक तीन-तीन महीने के दो time period तक आपको लगातार economic growth decelerate होते को है, कम होते हुए देखने मिलती है, नीचे गिरते हुए देखने मिलती है, economic growth, तब आपको देखने मिलता है कि recession, मंदी के हालात है, और बच्चे किसी का कोई सवाल है, कोई doubt रह गया है, doubt है आप से request कर रहा हूँ, class अभी चल रही है, सुननो मेरी बात, कि आप यहाँ पर आके मुझसे पूछ सकते हैं, मैं देख रहा हूँ, कई लोग बीच में सवाल लिख रहे हैं, जोती मौर रहा हैं, कई लोग नए हैं, how many of you are watching the session for the first time, comment box में, first जरूर लिख कर बताइएगा, पहली बार कितने लोग जुड़े हैं, हमारी प्रता है, तो पहली बार जुड़ता है, बताता है, पुरानी प्लेलिस पड़ी है, पुरानी आट नौ वीडियोज है, उनको जाके भी देख ले न, वसू कटारा स्टडी आईक्यू टेलिग्राम ग्रूप है, जिस पे आने व पर भी question पूछ सकते हो, okay, let's please come to the topic first, एक बार मैं पढ़ा लूँ, आप बाद मैं मुझसे जितने सवाल, जितना पूछना चाहो, जो पूछना चाहो, पूछना पूछ लेना, first let me teach, alright, stackflation समझ आ गया सर, economic growth कम होती है, inflation बढ़ता है, unemployment बढ़ता है, इसका एक और जुड़ा inflation कहते हैं बच्चे, बट कई बार ऐसा होता है कि सिर्फ कुछ चीजों के दाम बढ़ते हैं, जैसे अभी कुछ समय पहले, semiconductor chipset की कमी हो गई थी इंडिया के अंदर, और जो गाड़ियां होती है, electric vehicle होती है, जो cars आजकल आ रही है, modern cars, उनके अंदर semiconductor लगता है, तो 6-6 महीने एक-एक साल के बाद गाड़ियों के delivery मिल रही थी, आपने अगर आज गाड़ी बुक कर आई है, तो एक साल के बाद आपको delivery मिलती थी, ऐसा normally होता था, इसी लिए तो मैं आपको बात जो बताने की समझाने की कोशिश कर रहा हूं, कि अर्थविवस्ता में जरूरी नहीं है हर चीज का दाम बढ़े, हो सकता है कुछ commodities का कुछ चीजों का दाम बढ़ रहा है, Economist usually distinguish between inflation and a relative price increase, सिर्फ कुछ चीजों का दाम बढ़ना या पूरी अर्थविस्ता में ज्याम बढ़ना, अगर सिर्फ कुछ चीजों का दाम बढ़ रहा है तो उसे skewflation कहते हैं, skewed का मतलब मुड़ा हुआ, कोई चीज मुड़ी हुई है, कोई चीज क्यों हो रखी है, मुड़ी हुई है, मतलब सिर्फ कुछ चीजों के दाम बढ़ रहे हैं, बाकी चीजों के दाम उतरे नॉर्मल रेट पर ग्रो कर रहे हैं, कुछ चीजों के अचानक से, small group of commodities के अचानक से, there is an episodic increase, अचानक से, बढ़ोतरी हो रही है दामों में, यह आपको skewflation देखने मिलेगा, यह बात ध्यान रखेगा, skewflation क्यों होता है, क्योंकि, कई बार ऐसा होता है, जिस टमाटर है, इस टाइम पर सिर्फ टमाटर के दाम बढ़ रहे थे, अचानक से ग्रो कर गए, at a very high level, ऐस क्यों हुआ, बारिश हो गई, तमाटर की खड़ी फसल खराब हो गई, तो सिर्फ कुछ चीजों के दाम बढ़ रहे हैं, यह है skewflation का example, please remember that, कई बार न्यूस पेपर में आपको देखने मिलता है, पहली बार economic survey में आय था, 2009-10 में, कि skewflation इस तरह से इंडिया में भी आ च relation, अब यह मुझे आपको समझाना है, श्रिंक करना मतलब सिकुड जाना, जैसे पहले होता था कि मैगी आता था, बड़ा packet आता था, छोटा packet दे रहे हैं, कम quantity दे रहे हैं, पहले पारले जी का biscuit, biscuit not biscuit, 10 रुपीज का इतना बढ़ा आता था, आज पारले जी का biscuit कम quantity में आता ह अरे, चिप्स के packet में तो चिप्स से जादा हवा बरने लगे हैं लोग, क्यों, ऐसा क्यों कर रहे हैं, पाकिट का कई बार साइज उतना रखेंगे, दिखा देंगे कि देखो, हम जादा बड़ा packet दे रहे हैं, पर चिप्स कम होते हैं, यह सब marketing tactics हैं, इसको कहते हैं, श्रिं 60 grams, मतब normal quantity से भी कम quantity में आपको product मिल रहा है, और क्योंकि normal quantity से भी कम, आपको quantity मिल रही है, यह shrink inflation के category में आपको देखने मिलता है, श्रिंक हो रहे हैं packet, quantity is shrinking, यह बात याद रखिएगा, अच्छा, skimp inflation पे आते हैं, skimp है, s-k-i-m-p-f-l-a-t-i-o-n, inflation, skimp, skimp का मतलब समझो के हैं, जब भी अर्थ व्यवस्था के अंदर, companies reduce the quality of their product, while keeping the price as it is, same, के अगर जैसे for example, इस chips के packet में, एक बहुत high quality का पहले आलू यूज किया जाता था, अब आलू की quality बहुत कम कर दी गई है, quality घटा दी गई है, lower quality का आलू दिया जा रहा है, क्यों क्योंकि सस्ता मिल रहा है वो, companies using cheaper ingredients, या low quality manufacturing products का इस्तमाल हो रहा है, ताकि आपको सस्ती चीज दी जा सके, cost बचाई जा सके, तो यह है आपका skimp inflation, shrink inflation में weight कम किया जा रहा था, quality सेम थी, shrink inflation में quality सेम थी, weight कम था, skimp inflation के अंदर, quality आपकी reduce की जा रही है, inferior quality के product use किये जा रहे हैं, यह है skimp inflation, यह बात याद रखिएगा, बहुत अच्छा question बन सकेगा, I am sure, इस पर एक बहुत अच्छा सवाल prelims में बनेगा, और clear करके रहेंगे हम prelims, ऐसे questions को solve करके, एक और बताता हूँ आपको, protein inflation, आजकल इंसान हमारे इंडिया में, पूरी द आपको protein rich food घाना होता है, दाल, fish, meat, egg, milk, पनीर, whey protein, तब से क्या है, demand बढ़ रही है, protein rich products की, मतलब मेरे को याद है, बचपन में 100 रुपे किलो पनीर आता था, आज 100 रुपे का 250 ग्राम्स आता है, आज कल 250 ग्राम्स के करीब आ रहा है 100 रुपे का, इतना महंगा ही हो गई है, एक टाइम पर पनीर इतना सस्ता आता था, दूद इतना सस्ता आता था, आज महंगा हो गय है क्योंकि लोगों के पास महात्मा गांधी नाशनल रूरल Employment Guarantee Act जो गाउं मैं मनरेगा कहते हैं ना सौ दिन का रोजगार Guaranteed देते हैं out of 365 days काम मिलेगा पैसा मिलेगा अगर काम नहीं भी मिलता तब भी पैसा मिलेगा लोके पैसा आ रहे हैं खर्चा कर रहे हैं खुद की खुराग पर डाइट पर और जो protein rich food होते हैं वो जादा खा रहे हैं पहले से demand बढ़ गई है और जब किसी चीज़ की demand उसकी supply से जादा बढ़ जाती है तो मेरे किसी भी economy में protein inflation देखने मिलता है इंडिया में भी है और इंडिया में protein inflation की वज़े से चीज़ों के दाम बढ़ते जा रहे हैं प्लीज रिमेंबर धाट एक और concept greed inflation ये बिल्कुल news में चल रहा था देको चार जुलाई की ताज़ा ताज़ा खबर लेकर आये हूँ आपके लिए economic updates भी मैं साथ-साथ पढ़ा रहा हूँ आपको अब ये greed inflation है क्या greed inflation का concept कहता है कैसी situation जहां पर company बिजनेस कंपनीज greed inflation को बढ़ावा दे रही है क्योंकि देखिए Europe के अंदर और America के अंदर ये माना जा रहा है कि रहने की जो महीने का खर्चा होता था एक महीने में जिंदगी बिताने के लिए जो खर्चा किया रहता था वो बढ़ता जा रहा है जीवन यापन की लागत और cost of living is now increasing or rising inflation is rising which is actually increasing the cost of living ऐसा क्यों लालच इसके पीछे का एक factor है greed is a factor behind it जहाँ पे बड़ी-बड़ी कंपनिया, corporates का लालच महंगाई को बढ़ावा देता है companyya चाहती है कि जादा से जादा profit कमाए कि अब तक किसी product को let's say 50 रुपे का बनाते थे, 100 रुपे का बेशते थे और profit कमाते थे, अब वो चाहते हैं 50 की चीज जेड़ सोगी बेचे हैं और profit कमाए यह जो profit का अंधा लालच है, greed है, इससे चीजों के दाम बढ़ते जा रहे हैं, price of various commodities is rising now इस वज़य से profit बहुत जादा बढ़ता जाता है, जितना profit बढ़ा हो, उतना जादा price बढ़ता है, उतना जादा लोगों का exploitation हो रहा है और उतना ही जादा inflation या महँगाई बढ़ती जा रही है, एक limit से जादा बढ़ती जा रही है Companies अपने profit margin को maximize करने की कोशिश करती है, खास तोर पे COVID के बाद से ऐसा हो रहा है Company पता है क्या सोच रही है, कि फिर से कभी pandemic आया, तो at least कुछ पैसा हमारे पास जुड़ा हो ता कि हम खर्चा कर सके और जिसकी वरे से महँगाई और बढ़ रही है, और रहने की लोगों की जो living standard है, जो cost of living है, that is rising day by day इसलिए Europe और US जैसे economies में कहा जाता है, greed deflation आ गया है, natural disasters के दौरान, pandemic के दौरान, तब भी इन्होंने price बढ़ाए, तब भी इनकी input cost बढ़ी, तब भी इन्होंने profit जादा कमाया, कि मतलब मंदी के दौरान, जब कोई economy recession में, या COVID जैसी pandemic है, या जैसे natural disaster आ रहे हैं, तब तो चीजों के price कम होने चाहिए, ना, अजी ना, businesses उस time पर exploit करते हैं situation को, आपको याद है, किदारनात के अंदर, बहुत बड़ा disaster आया था कुछ साल पहले, उस time पे, बारले जी के biscuit के packet, दो-दो हजार रुपे के, एक बिसलरी की 20 रुपे की बोतल, पांच-पांच हजार भी करही थी, सोचो, कितना लालच था, ये लालच इनसान को लूट रहा था, और जब ये mass level पर economies में होने लगे तो उसे greedflation कहते हैं, इसलिए business exploit करते हैं situation, जादा profit कमाते हुए, जिसका नुकसान अमीरों को होगा, अजी ना, गरीबों को, middle income and low income individuals को, उनका जो महीने का खर खरीदता था, उसका rate बढ़ गया, मैं उसकी quantity कम खरीदना शुरू कर दूगा अब, so my consumption will reduce, मेरा standard of living effect होगा इससे, क्योंकि बस पैसा नहीं है, उन चीज़ों को खरीदने के लिए, अमीरों को इससे क्या फरक पड़ेगा, बलकि अमीर businessman और अमीर होंगे, और income inequality और जादा A sharp price increase will happen, और इस वरे से economy में काफी जादा crisis शुरू हो जाएंगी, गरीबों की संख्या बढ़ती जाएगी, economic stability पूरे देश की खत्रे में आ जाएगी, इसलिए global level पर चौकरना किया जा रहा है कि greed inflation से बचो, क्या India के अंदर भी greed inflation है, ये mains के अंदर एक सवाल आ सकता है, and I am sure कि इस पर एक question बनेगा, अब आप answer कैसे करेंगे, क्या India के अंदर greed inflation है, पहले तो आप mains के लिए ना, तीन चीज़ों पर ध्यान रखो, introduction, body and conclusion, introduction, अगर कोई question आता है तो शुरुआत में, introduction में उस concept का meaning बता दो, कि meaning क्या है, या उसका origin कहा हुआ, या उसका historical background या उससे related data, उसके बाद main body, main body में evaluation करो, analysis करो, और finally conclusion, एक positive note पे सकरात्मक तरीके से आपको अंत करना होता है, हम जब P2I की classes लेते हैं, तो आपको main answer writing भी साथ-साथ करवाते चलते हैं, daily answer writing practice होती है, और regular test होते हैं, अब यह ज़रा photo देखिए, net profit margin of listed companies, 2011-12 में, अगर इतना profit margin होता था, तो अब देखो, कितना ऊचा उट गया है, यह graph देख पा रहे हो, अचानक से कितना rise आया है profit margin के अंदर, अचानक से कितना increase आया है profit margin के अंदर, कंपनिया पहले से ज़ादा record profit कमा रही हैं, और lockdown के दौरान भी कमाया है, net profit अगर इंडिया की companies जो की stock market पे listed हैं, उनका record 300 कंपनियों का record है, यह data जो मैं आपके लिए लिकर आया हूँ, इन्होंने पहले से ज़ादा profit कमाना शुरू किया, pandemic से भी ज़ादा फायदा उठाया, इंडिया में भी कही ना कहीं greed inflation है, इंडिया के अंदर अगर growth हो रही है profit बढ़ रहा है ना कंपनियों का, तो यह मत इंडिया के अंदर भी greed inflation present है, sale हो रही है जादा, आबादी बढ़ रही है हमारी, मैं जानता हूँ, बट आबादी बढ़ना एक single factor नहीं है, population increase होना एक single factor नहीं है, आपको देखने मिलेगा, the main reason behind it is that the net profits are surging, companies के profit बढ़ रहे हैं, इसको रोकने के लिए, सरकार को, सरकार business म नहीं कर सकती, इंडिया एक mixed economy है, private sector भी है, government sector भी है, दोनों compete करते हैं, बठा, जहां पर undue benefit जनता को लूटते हुए, लिया जा रहे है, वहाँ पर सरकार, essential commodities act का इस्तमाल कर सकती है, जैसे गेहू चावल तुम एक अत्यादिक दाम पर नहीं बेच सकते, जनता को लूट न के तहट आती है, चीजों के दाम regulated, controlled रखे जाते हैं, ताकि जो necessary चीज़े हैं, दवाईया हैं जैसे necessary चीज़े हैं, वह दवाई बनाने वाली कंपनिया, extraordinary profit ना कमाया है, कि इतना profit बढ़ा लिया अपना, इतना जादा profit margin बढ़ा लिया, कि ultimately, खुद खुब growth कर रहे हैं, पर आम जनता का सोचो कि कितना नुकसान हो रहा है, तो government has to regulate, but it cannot interfere, कोशिश करनी होगी, बाकी protein inflation के बारे में बताये था मैंने आपको, आगे चलें, अब impact of inflation on different different sectors, अर्थ विवस्ता में, अलग अलग लोगों का महंगाई पे, महंगाई होने की वज़े से, क्या impact होता है, महंग सबसे पहले किसका example है, सबसे पहले हम लेते हैं, जब भी हम impact of inflation study कर रहे हैं, so first let's see, कि हमारे देश में borrowers, एक होते हैं lender, lender कौन है, जिन्होंने loan दिया है, एक होते हैं borrowers, जिन्होंने क्या किया है, loan लिया है, लोन लिया है, ये दो लोग हैं जी, lender is the loan giver, borrower is the loan taker, अब जड़ा देखो, दोनों पर क्या impact आता है महंगाई का, borrower जो है, borrower को एक और term से बुलाया जाता है, जिसने loan लिया है, वो आपका debtor है, कि मानलो तुम मुझसे loan लेते हो, मेरे से loan लिया तुमने, तो तुम मेरे लिए मेरे debtor हुए, मैं तुमारा phone number, अपने phone में debtor के नाम से save करूँगा, debtor मतलब जिसको मैंने उधार दिया है, जो borrowers है, जो उधार ले रहे हैं, वो मेरे debtor है, जिन्होंने मुझसे उधार लिया है, ठीक है न, और जो loan दे रहा है, तुम मेरा number किस नाम से save करोगे, वसू सर, creditor, जिन्होंने loan दिया है, तुम्हारा creditor कहलाया जाऊंगा मैं, ये याद रखिएगा, प्लीज, न, मुद्दे की बात, जो important बात है, वो ये है, बच्चे, सुनिये ज़रा ध्यान से, कि lenders पर क्या impact होता है, और borrowers पर क्या impact होता है, ये prelims में question पूचा जा चुका है, inflation borrowers को फाइदा देता है, inflation जिसने उधार लिया है, उसको फाइदा मिल र लिया था, जब मालीजे आपने 100 रुपे लोन लिया है, 8% rate of interest पर, उस time पर economy में 2% inflation होता था, 2% महंगाई होती थी, आज महंगाई बढ़कर 6% हो गई है, अगर आज अगर आप लोन लेने जाते, तो technically आपको जादा पैसा payback करना पड़ता, क्योंकि महंगाई बढ़ गई ह पर आपने तब लोन लिया था, जब money की value जादा होती थी और आज money की value कम हो गई है, जैसे for example, मैं आपको 100 रुपीज लोन तब दिया था, जब 10 रुपे किलो fruit आता था कोई, mango आता था, मानलो example दे रहा हूं, और 10 किलो mango तुम खरीदते थे, तो तुमने 100 रुपे लिये, औ तुम उस टाइम पर 10 किलो mango ले पाए थे, आज mango का price हो गया है 25 रुपीज केजी और तुम आज सिर्फ 4 किलो mango ही खरीद पाते अगर 100 रुपे उधार लेते, पर आज तुम्हें वो 100 रुपे वापस करना पड़ रहा है, और आज money की value कितनी कम आ गई है कि पहले जो 10 किलो की थोड़ी ना बची है, महिंगा ही खा गई उस value को, और चीजों के जब दाम बढ़ते हैं over a period of time, महिंगा ही खा जाती है, एक और example देते हो, आपने मुझसे 20,000 रुपे लिये थे, मालीजी एक साल पहले fridge खरीदने के लिए, आज fridge 25,000 रुपे का हो गया है, पर आप उस economically सस्ते में खरीद लिये थे, तो आप खुश होगे के नहीं होगे, एक debtor और borrower जब payback करता है, inflation बढ़ जाता है, तो वो benefit में है, please remember that, whereas the lender, the creditor, ऐसा व्यक्ति जो lender है, जो पैसा उधार पे दे रहा है, creditor जिसने पैसा उधार पे दिया, वो दुखी होगा, उसे देखो थ a creditor who has given 100 rupees to you in the form of loan, 8% पे, पहले महंगाई 2% थी, आज 6% आ गई है, पहले आप interest कमाते थे, 80 रुपे कमाते थे interest मान लिजे, और पूरा महीना निकल जाता था आपका, पूरे महीने का खर्चा निकाल लेते थे, आज 10 दिन का खर्चा नहीं निकाल पा रहे हो, क्योंकि ही बढ़ गई है, तो as a creditor, as a lender, जिसने पैसा उधार पे दिया था, जिसको अब fixed interest मिल रहे है, ब्याज उतना ही मिल रहे है, अगर आज तुम लोन पे दोगे, तो तुम्हें जादा benefit मिलेगा, पर तुमने पहले दिया था, और तब से लेकर अब तक महंगाई बढ़ गई ह पर money की value कम हो गई है, और क्योंकि money की value कम हो गई है, तो as a creditor, as a lender, आपको कम पैसा मिल रहे है, आप तो अपने महीने का खर्चा भी नहीं निकाल पाऊगे है, और इस वज़ए से inflation आपको बहुत ज़्यादा impact करेगा, ये बात याद रखिएगा, please remember that, ठीक है न, यहाँ प बच्चा पूछ रहा है कि sir, how many days economy will be completed, हमारे course में हम one month में complete कराते हैं, P2Y batch में, जिसमें आप admission ले सकते हो, ये जो book series है, ये तो काफी लंबे समय तक चलेगी, अगले साल तक चलेगी, आपको अगर एक साथ, एक जगे, सारी preparation करनी है with proper answer writing, तो आप P2Y batch में admission लो, बसू live admission discount code के साथ, और आज ही लेना, ताकि maximum discount मिल सके, सारी books मिलेंगी, prelims और mains की test series, prelims और mains के लिए handwritten notes, सब कुछ मिलेगा, whatever is important for you, सब कुछ दिया जाएगा study IQ के द्वारा, आगे चलते हैं, ये concept समझा गया, lender और borrowers पे क्या impact होता है, दूसरा concept अब मैं आपको समझाने जा रहो, the other concept, कि impact blender और borrower पे तो समझ लिया, बाकी aspects पे, ऐसे लोगों पे जिनकी fixed income आ रही है, जैसे आपके दादा दादी, नाना नानी, जो retire हो चुके हैं, उनको pension मिलती है, fixed income मिलती है, या कुछ लोगोंने FD में पैसा लगा रख है, या कुछ लोग salary पेशा लोग है, जिनको हर म bond समझते हो, bond होता है, written document उधार लेने का, जैसे आपको चाहिए एक लाग रुपे, आप मुझे बोलो, वसूसर, मुझे एक लाग रुपे दे दीजिए, मैं आपको दे दूँगा, बट मैं आपको जानता नहीं हूँ, आप कौन हो, हम दोनों एक written contract कर लेंगे, कि मैंने प्राप्त करने वाले, salaried class और pension प्राप्त करने वाले लोगों को, महंगाई की वज़े से, inflation की वज़े से, नुकसान जेनना पड़ता है, कहते हैं, महंगाई डायन खाय जाता है, क्योंकि आपको fixed income मिल रही है, until unless आपकी income बढ़े तो आपको कोई फायदा भी हो, inflation के साथ income भी बढ़नी चाहिए, पर देखो income तो आपकी बढ़ नहीं रही है, fixed income है, तो नुकसान जेनना पड़ता है, fixed income holders को, salary पेशा लोगों को, महंगाई की वज़े से, bond holders को, जिन्होंने पैसा उधार पे दिया हुआ है, ये भी creditor की तरही है, तो महंगाई बहुत ज़ादा negatively impact क जितना fix है, कि 6% return देने की बात हुई है, और आज महंगाई 6% हो गई है, महंगाई तब से लेकर अब तक 6% बढ़ गई है, तो technically आप, अगर पहले 20,000 रुपे में खर्चा चलाते थे महीने का, आज 30,000 रुपे लग रहे हैं, पहले से ज़ादा खर्चा हो रहा है, और income कमाते थे, वो तो सारा डूब गया, सब खतम, bond holders को इस वले से negative impact होता है, इसलिए अगर कुछ तुम्हें कहीं पर पैसा इंवेस्ट करना है, तुमारे पास काफी पैसा है, और तुम उस money को इंवेस्ट करना चाहते हो, तो कहां इंवेस्ट करोगे, inflation index bond में इंवेस्ट कर सक सकते हो, मतलब बेसिकली तुमारे लिए RBI, Reserve Bank of India, भारत सरकार, inflation index bond का concept लेकर आई है, RBI के माध्यम से आप खरीद सकते हो, inflation index bond, इनका फायदा यह होगा, जितनी महंगाई चलेगी, उतना आपको return मिलेगा ही मिलेगा, let's say economy में 6% महंगाई चल रही है, और आपको 6% ही return promise किय गया गया था, तो जितनी महंगाई है उतना तो आपको मिलेगा return, प्लस उसके उपर कुछ extra जैसे 2%, ताकि inflation से जादा return कमा सको, ताकि inflation आपके सारे return को खाना जाए, ताकि महंगाई आपके दोरा कमाए गए पैसे को खाया ना जाए, इसके लिए, जैसे for example मैं क्या कर सकता मेरे पास एक लाख रुपे पड़े हैं सेव करने के लिए, तो मैं एक लाख रुपे के inflation index bond खरीद लूँगा, ठीक है ना, मैंने invest कर दिया, उस पर मेरे को बोला जा रहा है कि जितना inflation रहेगा उतना, प्लस एक्स्ट्रा 2% का मुझे 2% rate of interest पर मुझे पैसा मिला करेगा, मा प्लस 2% जो की fix है, 5% आपको पैसा मिलेगा, तो क्या हुआ यहाँ पर, यहाँ पर inflation index bond के माध्यम से inflation index bond का फाइदा लेते हुए, आपको IIB का फाइदा लेते हुए, bond का फाइदा लेते हुए, inflation index bond के, आपको inflation से लड़ने का मौका मिल रहे है, inflation से जाधा ही return मिल रहा है, guaranteed, guarantee मिल रहे है, चाए 1% मिल रहा हूँ, चाए 2% मिल रहा हूँ, उससे जाधा तो मिल रहे है, वरना inflation पूरी तरह आपका पैसा जो भी आपने कमाया है, उसे खा जाती है, इन महंगाई सब कुछ लूट लेती है, तो fix deposit पर जो fix rate of interest मिलता था, उससे benefit है, inflation index bond, अब आपका पैस भी बढ़ता रहेगा, actual interest भी आपको promise किया जा रहा है, और negative inflation, जो negative return है, उसका सामना नहीं करना पड़ेगा, अब मैं फाइदा क्या कमा रहा हूँ, यहां से, आपको आपका प्रिंसिपल अमाउंट है, capital, जो मूल राशी आपने एक लाग रुपे जैसे डाली है, वो भी protect ह रहा है, interest भी मिल रहा है positive रूप से, और जब यह bond mature होते हैं, तब भी आपको पैसा मिलता है, तो आपकी चारो उंगलिया घी में हैं, पहली बार यह concept 2008 में सोचा गया, 2008 से 2019 में inflation काफी जादा था, पट सरकार ने पहली बार inflation index bond officially 4th June 2013 को launch करे भारत सरकार ने इंडिया के इंफलेशन बहुत जादा रहा, real interest rate negative होता जा रहा था, real interest rate का मतलब है कि आपको यह दिख रहा है, nominal terms में कि 8% interest आपको मिल रहा है, बट महंगाई ही 9% हो गई है, inflation ही 9% है, तो technically आपको minus 1% return मिल रहा है, आपका real interest rate minus 1 है, आपको असलियत में महंगाई आपकी interest को खा जा रही है, दीमक की तरह खा जा रही है, यह आपका real interest rate हो गया, और real interest rate क्या था, negative था, reality में, वास्तविक्ता में, reality में, वास्तविक्ता में, यह बात ध्यान रखिएगा, real interest rate negative मिल रहा था, बट inflation index bond से वो protect हो गया, तो इसी वज़े से हमारे देश के अंदर, inflation index bond का concept आया, ऐसे ही sovereign gold bond भी आये थे हमारे देश में, कि पते है क्या होता था, हमारे देश में, सोना खुद का नहीं है, जादा quantity में, gold जो आप शादी में पहनते हैं, लोग और जो खरीते हैं, हर गरीब से गरीब आद भी थोड़ा बहुत gold खरीता है, इंडिया में, सरकार ने काया, देखो gold में invest करना चाहते हो, तो तुम physical gold क्यों खरीद रहे हो, असली सोना क्यों खरीद रहे हो, एक काम करो, आप असलियत के अंदर, जो भी पैसा कमा रहे हो, जो भी पैसा earn कर रहे हो, जिससे gold खरीते हो, आप paper gold खरीद लो, यह हम आगे वाले, आने वाले lectures में, जब मैं financial market पढ़ाऊ आने वाली classes में, sovereign gold bond क्या होता है, इंडिया के अंदर inflation index bond लाए गया, sovereign gold bond भी लाए गया था, 2013 के बाद से, 2013 में सरकार ने 6500 करोड रुपीज के sovereign gold bond launch करे थे, 10 साल के time period के लिए, जिस पर annual rate of return लगबग 1.44% का दिया जा रहा था, मतलब कुछ तो fix मिले ना तुम्हें, कुछ तो पैसा मिलता रहे, तो 10 साल के लिए 2013 में, पहली बार launch किये गए थे, और बोला गया था कि ये हर महीने issue करते रहेंगे, पहली बार 2013 में आये थे, पर अब हर महीने issue करते रहेंगे, ऐसा भारत सरकार ने कहा था, और ये कहा था कि महंगाई, अब एक question देखो, क्या बनेग महंगाई CPI के हिसाब से track करोगे या WPI के हिसाब से, और जिनोंने CPI और WPI जिनको पता नहीं है, previous classes नहीं देखी है, दरख्वास्त है, जाके देख लीजेगा, consumer level पर जब inflation नापते हो, तो consumer price index, wholesaler के level पर नापते हो, तो wholesale price index, इन दोनों के level पर अलग-अलग होता है, ठीक है जी, तो अब मुद्दे की बात जो आपको समझ नहीं है कि WPI के basis पर IIB, inflation index bonds को use किया जाता था, ताकि advantage प्रोवाइड किया जाए, protect किया जाए, महंगाई से आपको, as the payment on these bonds are adjusted according to the rate of inflation, investors जो पैसा लगा रहे हो, अपना purchasing power protect कर पा रहे है, उनके बास real return positive में आ रहे है, investors को फा महंगाई से, एक stable source of income, एक steady source of income मिलता है, जहां पर अलग-अलग चीज़ों में invest करते हो, थोड़ा पैसा, inflation index bond में भी invest कर सकते हो, ताकि market में जो उतार चड़ाव, जो volatility जो रहती है, उस विए से महंगाई बहुत ज्यादा सामना करना पड़ता है, वो महंगाई सामना ना कर पड़े हैं, ठीक है ना, ये बात याद रखेगा, नुकसान है इसके कोई, हाँ, earning potential बहुत कम है, एक दो percent पर क्या ही कमा लेगा इनसान, earning potential बहुत कम है, ठीक है ना, अब the interest rate on these bonds is calculated using a formula, based on the change in CPI, consumer price index कई बारी actual inflation की situation को शो नहीं करता, CPI का इस्तमाल किया रहा है, जो की imperfect measure है, मतब तुम thermometer use कर रहे हो, जो कई बार सही बुखार नहीं बता रहा, CPI भी उसी तरीके से है, इसके अंदर आपको यही तो देखने मिलेगा कि actual cost of living कितनी है, पता ही नहीं चल पा रहा है, मैं महीने का 15,000 रुपे खर्चा कर लेता हू कोई 18,000 कर लेता है, कोई 20,000 कर लेता है, हर इंसान अलग है, तो same return हर इंसान को मिलेगा, तो जरूरी नहीं है कि हर इंसान को कोई फायदा मिलेगा, और इसलिए कहा जाता है कि इसके अंदर phantom income मिल रही है, phantom मतलब भूत, जो दिखता नहीं है, पर लोग कहते है, phantom income का मतल कि लोग कह रहे हैं कि देखो inflation index bond का फायदा होगा, बट reality में कुछ खास फायदा नहीं मिल रहा, बहुत कम rate of interest मिल रहा है, inflation के साथ साथ आप चलते जा रहे हो, बट जो लोग retire हो चुके हैं, जो retirement के बाद का पैसा कमाना चाते हैं, उनको कुछ खास फायदा नहीं मिलेगा, ठीक है न, inflation index bond के related ये question बन सकता है, एक question और बन सकता है, जो बना हुआ है, inflation index bond पर tax लगता है क्या नहीं लगता है, ये question, recently UPC ने पूछा है, inflation index bond provides protection to the investors, from inflation only, जो interest कमाया है, उस पर आपको हला कि tax नहीं देना पड़ेगा, जो capital gains आपको देना पड़ेगा, उसके उपर tax नहीं, उसके उपर कोई capital gains नहीं देना पड़ेगा, जैसे एक बात बताओ, एक लाग की मैंने जमीन खरीदी आर आज एक करोड में बेच रहा हूं, तो क्या सरकार को मुझे, जो ये value increase हुई है property की, उस पर tax देना चाहिए, ख सबसे पहले मैं आपके साथ जो topics discuss कर रहा हूं, क्योंकि हम जो basically inflation के topics के अलग-अलग areas को पढ़ रहे हैं, उन्हें जानने से पहले जो previous year question UPSC पूछ चुका है, उनको एक बार analyze कर लेते हैं, पहला question है, इंडिया has experienced persistent and high food inflation in the recent past, अब ये question आज की time के लिए relevant नहीं है, क्योंकि 2011 की situation के हिसाब से ये question पूछा गया था, और 2011 की situation के हिसाब से ये सवाल बना था, तो आज के time पर ऐसा question repeat हो सकता है, बट same question repeat नहीं होगा, same question नहीं आएगा, इस से मिलता जुलता आ सकता है, question कह रहा है कि क्या कारण थे महंगाई बढ़ने के, और वो 2011 के data के हिसाब से आपको मतलब है, कि लोग पहले food crops उगाते थे, गेहू चावल उगाते थे, पर आजकल commercial crops उगाते हैं, और food crops का production बहुत कम हो गया, गेहू चावल का उतपादन काफी कम हो गया, तो उनकी quantity कम हो गई है, और market में गेहू और चावल बहुत कम quantity में available है, जितनी भी quantity में available है, बड़े म ताल, food grain का production, गेहू और चावल का production बढ़ता जा रहा है, 300 metric ton के करीब आपको production देखने मिल रहा है, तो ऐसा तो नहीं है कि production sharply या steadily increase हुआ हो, तो question गलत था ये, और statement गलत था, pardon me, first statement को देखते ही काट दो, और first statement को देखते ही काटा, तो आपके सिर्फ option B वाला बचा, तो आ income level बढ़ता जा रहा है, standard of living बढ़ती जा रही है, लोगों का खुराक खाने पीने का तरीका change हो रहा है, सही बात है जी, second statement सही है, क्योंकि लोग पहले normal staple diet लेते थे, रोटी दाल चावल खाते थे, आज protein rich food जादा खा रहे हैं, दूद, meat, chicken, अंडे, प्रपनीर, ऐसी टीज का जादा consumption कर रहे हैं, इस वज़े से food items के prices काफी तेज हुए और बढ़ती होई आबादी भी एक बहुत बड़ा कारण है, महंगाई बढ़ने का, third है आपका food supply chain has structural constraints, बिल्कुल सही बात है जी, cold storage नहीं है, warehouse नहीं है, अभी आपने example देखा, टमाटर के दाम 200 रुपे किलो हो गए, क्यों? क्योंकि टमाटर को store नहीं किया जा रहा था, जो फसल थी, वो खराब हो गई थी, मौसम खराब होने की वज़े से, तो ये भी सही है, तो correct answer B है, देखो ऐसे question बन सकते हैं, और अब UPSC एक कदम आगे और चला गया है, UPSC अब ऐसे statement नहीं दे रहा, आज कल दे रहा है, one pair only, two pair only, three pair only, कि इन में से कितने pair, मतलब कितने जोड़ी options सही है, एक, तीन सही है, दो सही है, एक सही है, या कोई भी सही नहीं, ऐसे question दे रहा है, जिसमें आप तुक्का भी नहीं मार सकते हैं, सोच रहों किस level पर जाकर UPSC questions आज कल frame कर रहा है, अब एक और question आए था, rapid increase in the rate of inflation is sometimes attributed to the base effect, what is base effect 2011 में यह सेम inflation से जुड़ा हुआ question पूछा था, आपको याद है, मैंने base price और base effect के बारे में पिछले lectures में बता है, भूल तो नहीं गई, आप मैंसे कई लोग ऐसे हैं, जो आज पहली बार देख रहे हैं, जो भी पहली बार देख रहा है, comment box में first जरूर लिखकर बताईएगा, और यह भी बताईगा कौन से exam के त्यारी कर रहे हैं आप, ठीक है यह हमारी प्रता है, जो भी पहली बार देखता है, first जरूर लिखकर बताता है, तो base effect मेने पहले बताया है, base price निकाला जाता है, ताकि उससे compare कर सके कि तब से लेकर अब मैं 100 किलो का हो गया, मैं तभी तो compare कर पाऊंगा, कि मेरा weight 30 kg बड़ा है, और मैं percentage में उसे find out कर पाऊंगा, कि कितना weight बड़ा है मेरा, तब होगा है, जब आपके पास एक base है compare करने के लिए, तो correct answer इसका C option होगा जी, C is the correct answer, it is the impact of the price level of previous year on the calculation of inflation rate, कि inflation दर को निकालने के लि बड़ी है, अब अगला question देखो मेरे पीछे, बहुत simple सा आपको एक question देखने मिल रहा है, economic growth is usually coupled with, मतब जब भी किसी देश के अंदर growth होती है, तो उसके साथ साथ क्या आता है, आपको मैंने पिछली classes में बताया है कि growth ना, एक ऐसी चीज़ है कि growth को लाते लाते गलती से हम inflation को बढ़ा देते हैं, तो आपको ये मैंने last classes में, previous classes में पढ़ाया है, जो अभी भी नहीं देखे हैं, दरख्वास्त कर देता हूँ आपसे कि एक बरदा के देख लीजेगा, correct answer इसका inflation होगा, it was the easiest possible question UPSC can ask, और ये civil service exam में 2021 में पूछा है, ऐसा ही 2013 में एक और सवाल गलत है, ये आपका 2013 तक में पूछा गया है, कि inflation का फाइदा होता है debtors को, और inflation का क्या फाइदा होता है bond holders को, if you remember it clearly, मैंने last lecture में आपको बढ़ दाये था, debtors के case में inflation का benefit होता है क्या, yes, debtors को महंगाई बढ़ने का, जिन्होंने आपसे उधार लिया हुए, उनको फाइदा होता है, ठीक है न, bond holders को on the other hand, नुकसान होता है, bond holder कौन है, जिन्हों जैसे आपको मानलो, एक लाख रुपे की जरुवत है, मैंने आपको एक लाख रुपे दे दिया, आपसे मैंने एक return contract कर लिया, कि मैंने आपको एक लाख रुपे दिया है, आप मुझे interest regularly देते रहेगा आप भी तयार है, मैं भी तयार हो, दोनों खुश है, अब जो contract हो चुका है हमारा कि एक लाख रुपे exchange किये जाएंगे, मैंने आपको अभी दे दिया है, उधार पर बाद में आप मुझे वापस कर देना with interest, अब आप मुझे interest दे रहे हो, पर महंगाई बढ़ गई और interest से जादा हो गई, interest मुझे 5% मिल रहे है, महंगाई 7% हो गई, अब आप खुद सोचो कि महंगाई जब इतनी बढ़ जाएगी, तो कैसे आप जो interest कमाऊगे, वो आपको benefit देगा, आपका interest से जादा तो महंगाई हो गई है, तो आपको benefit नहीं और आपको तो नुकसान हो रहा है आपने उधार पर पैसा दिया और नुकसान भी जेल रहे हो, क्योंकि महंगाई भी इतनी बढ़ गई है, आपको reality में return मिली नहीं रहे है अच्छे, तो correct answer इसका one ही होगा, second गलत है, only one will be correct, inflation actually debtors को benefit देता है, clear हुआ, दूसरा statement गलत है, इसलिए हमने उसे disregard गर दिया, अगल आपने आप थोड़ा confuse हो पाऊगे, कि सर महंगाई बढ़ने का most आपसे reason पूछा है, most बता पाना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा लोगों के लेकि सबसे जादा, सबसे बड़ा reason क्या होता है, मैंने आपको Zimbabwee का one trillion dollar का note दिखाए था previous lecture में, आप message जोनोंने previous class देखी है उसे वो one trillion dollar का note याद होगा, याद है नहीं है, growth और development का difference आने वाली classes में बताऊंगा, growth जो होता है, वो quantitative terms में होता है, development qualitative terms में होता है, ठीक है न, जैसे GDP बढ़ रही है तो वो growth है, GDP बढ़ रही है, health care अच्छी हो रही है, education अच्छा हो रहा है देश में, तो वो क्या है अब सुनो ध्यान से, सबसे ज़्यादा inflationary होगा ये वाला, creating new money, मैंने आपको एक topic बताया था, deficit financing, इसका मतलब समझाया था, deficit financing आखिरकार क्या होता है, उसमें आपको मैंने पूरा topic समझाया था, कि deficit financing की वज़े से आपको देखने मिलेगा, जब अक सरकार note छापती है, इस this is going to be extremely inflationary in nature, बहुत महेंगाई बढ़ाएगा, hyper inflation जैसी situation ला सकता है, ये मैंने आपको पहले बताये था, पिछले lectures के अंदर, इसलिए तो मैं आपके साथ ये question लेकर आएं, और ये UPSC ने 2013 में पूछा हुआ है, pure logic पे UPSC question पूछता है, इसलिए मैं कहा रहा हूँ, आप regularly ह अगला question देखो, with reference to inflation in India, which of the following statements is correct, बहुत बढ़ी है, इन्फलेशन से जुड़ा हुआ, controlling the inflation in India is the responsibility of the government only, जिनको पता है, मैंने बताया, RBI की जिम्मेदारी है, कि 2-6% के बीट में महंगाई को control करना है, तो government only तो नहीं है, एक काट दो, RBI has no role, अरे, क्या कह रहे हो, आखिर क्या कह रहे हो, इतना पढ़ लिया है हमने, और आप ये गलत थोड़ी ना करेंगे हम, C, decreased money circulation helps in controlling the inflation, अच्छा, एक बात बताओ, खाना जल रहा है, कूकर में कुछ खाने का बना रहे हो, तो अगर gas कम करोगे, तभी तो खाना जलने से बचेगा, ऐसे economy में बहुत पैसा घूम रहा है, अगर economy में जो पैसा घूम रहा है, उसे कम कर दोगे, तभी तो महंगाई कम ह होगी, क्योंकि तो पैसा घूम रहा है, वो महंगाई बढ़ा रहा है, लोग के हाथ में ज्यादा पैसा आ रहा है, और उस वज़े से महंगाई बढ़ रही है देश के अंदर, तो इसका correct answer C होगा, देख रहे हो कितना असान था, decreased money circulation helps in controlling inflation, अगर money circulation बढ़ा दिया, सो चो कू अगर money circulation, money supply कम करोगे तो inflation control हो सकता है, ये बात ध्यान रखेगा, inflation इससे control हो जाएगा, प्लीज रिमेंबर जाट, आगे चले, C आपका correct answer है, next, which one of the following is not the most likely measure the government or the RBI takes to stop the slide of Indian rupee, थोड़ा इसमें foreign exchange के topic का element आगे है, जो आगे जाके हम balance of payment और external sector में पढ़ेंगे, बट आज इसको फिर भी nonetheless मैं बता ही दे रहा हूँ आपको कि क्या इसका answer होना चाहिए, question है आपका कि किन में से कौन से कारण की वाज़े से Indian rupee जैसे depreciate होता जा रहे है, उस depreciation को रोख सकेंगे, रोख पाएंगे, और ये ना महंगाई से जुड हर रिष्टे की बुनियाद होती है, इस रिष्टे की भी बुनियाद पढ़ानी पढ़ेगी ना पहले आपको, तो इन में से कौन सा RBI कदम उठा सकता है Indian rupee को depreciate होने से रोकने के लिए, देखो पहला statement देखो, logic की बात करेंगे, curbing import of non-essential goods and promoting exports, exports को बढ़ावा दोगे, पूचली इंडिया के rupee के slide को रोक पाऊगे, तो first statement इस statement की वज़े से सही हो गई, अब यह तो सही है, और यहाँ question में क्या पूचा है, not, यह तो सही है, और क्या पूचा है, not, गलत वाला पूचा है, तो ए आपका answer नहीं होगा, क्योंकि ए ने क्या पूचा है, ए ने क्या तो प्यारे बच्चे, first सही है, तो हमारा correct answer नहीं हो सकता है, गलत वाला ढूणना है, encouraging Indian borrowers to issue rupee denominated masala bond, अच्छा, अभी इंडिया, USA से पैसा उधार में लेता है, तो कौन सी currency में लेता होगा, obviously dollar में लेता होगा, rupee denominated masala bonds, मसाला शब्द इसलिए इस्तमाल किया है, क्योंकि पर आपने उधार लिया, आपने उधार लिया था जब dollar, 1 dollar, 70 rupee का था, आपने तब उधार लिया था, आज 1 dollar, 83 rupee का आगया, तो अगर आपने 70 के इसाब से उधार दिया था, और आज payment करने जा रहे हो, तो वो सामने वाली party गएगी, 83 के साब से देना पड़ेगा आपको, क्योंकि market के अंदर dollar और rupee का exchange rate change हो गया है, dollar हो गया, मजबूत rupee हो गया, कमजोर, अब आप सर पकड़ लोगे कि मैं interest भी pay कर रहा हूं, मैं 83 भी pay कर रहा हूं, 70 के बजाए, तो मेरे को फाइदा क्या हूँ अमेरिका से उधार लेने का, फाइदा तब होगा जब आप अमे सरकार इंडियन rupee के वर्सन होती है situation को, खराब होती situation को रोक लेगी, B आपका सही है, और question मैं not पूछा है, तो ये तो आंसर हो नहीं सकता, easing conditions related to external commercial borrowings, बाहर से उधार लेना असान बनाना है, देखो बाहर से उधार लेना असान बन गया, तो हम Europe से भी तो उधार ले सकते ह हम कई से भी borrow कर सकते हैं, IMF से, World Bank से तो government borrow करती ही करती है, हम external commercial borrowings भी लेते हैं, commercial मतलब पैसा कमाने के लिए, वो World Bank और IMF से हम aid ले रहे हैं, सहायता ले रहे हैं, यहां से businesses के लिए पैसा उधार पे ले रहे हैं, तो आप असान कर रहे हो situation, पैसा उधार पे लेना, external commercial borrowings को बढ़ावा दे कर, बिल्कुल सही बात है जी, आपको कम interest rate पर अगर बहर से loan मिल रहा है, तो कम interest rate पर लो, आपको अगर stable condition पर बहर से loan मिल रहा है, तो stable condition पर loan लो, तो C भी आपका सही है, D कहता है following an expansionary monetary policy, expansionary monetary policy, जब देश में मंदी के हालात होते हैं, उस time पर फाइदे बोला है कि इंडियन रुपी के slide को गिरते हुए दाम को control करना है, ये बोला है तो incorrect statement क्या हुआ, expansionary monetary policy का हुआ, बाकी one, two, three, सारे statement सही है, सारे statement बिल्कुल ठीक है, expansionary monetary policy नहीं जी, contractionary monetary policy, अगर expansionary monetary policy होगी, मतलब इसका मतलब है, कि सरकार कह रही है कि loan आपको चाहिए, you want loan, हम आपको कम interest rate पर loan देंगे, दबा के loan लो, जब कम interest rate पर loan लेंगे, तो महंगाई इंडिया में बढ़ेगी, और क्यूंकि बाहर से import ज्यादा खर पाओगे, पैसा आपकी जिब में आ गया, आप iPhone खरीद होगे, आप Oppo, Vivo, Lenovo के laptop, इनके phones खरीद होगे, devices खरीद होगे, ची नुकसान होगा, भहुत कश्ट होगा, तो correct answer क्या है बच्चे, इस question का correct answer है D, देखे रहो कितना अच्छा question UPC ने पूछा है past के अंदर, इसलिए आपको ऐसे तरीके से तयारी करनी है, जो कि मैंने आपको topic की कराई है, कि आप हर question का answer कर सके, अब देखो एक और question पूछा है वही CPI और WPI, याद करिये हमने इसको अच्छे से focus किया था, CPI क्या होता है, WPI क्या होता है, पढ़ा था, पहला statement, the weightage of food in CPI is higher than in WPI, WPI में मैंने बताया था, 25% के आज़ पास food को weightage दिया है, food items को weightage दिया है, ठीक है न, पट CPI के अंदर तो वो और भी जादा है, consumer price index के अंदर आपका खाने पीने के उपर आमतौर पर जो खर्चा होता है, वो सबसे बड़ा element होता है, consumer price index का, तो first statement, जी हाँ, सही होगा, WPI के मुकाबले CPI में food weightage जादा है, WPI में तो लगवग 25% है, CPI में जादा है, दूसरी बात है, WPI does not capture changes in the price of service, बिलकुल सही बात है जी, WPI में सिर्फ goods के दाम आते हैं, CPI में goods और services दोनों के आते हैं, तो ये statement भी सही हो गया, one and two सही है, और कोई option है नहीं न, one, two and three सही भी हो सकता है, एक बार third statement देख लेते हैं, RBI has now adopted WPI, अरे, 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 याद करो, बताया था, RBI ने CPI adopt किया है, inflation को नापने का, WPI अब हो गया, a thing of the past, क्योंकि उसकी दगए आ गया, CPI at last, जिसका मतलब है, अब consumer price index का इस्तमाल करते है, RBI महंगाई को देखने के लिए कितनी है, और उसे control करने के लिए, तो three गलत हो गया, ये वाला गलत हो गया, option या तो one and two होता या two होता, और one तो हमने पहले देखी लिया है, तो correct answer will be A, देख रहे हो, कितना आपके लिए असान था, ऐसे question को solve कर पाना, और ये UPAC में आ चुका है, ऐसा नहीं है, कि कोई selective reading कर आ रहो हो, कहीं अपनी तरफ से question बना दिया, this is a previous year question, cost push, demand pull, inflation याद है सब को, आओ, जरा उस से भी a question उठाते हैं, और आपके, हम learning को test कर लेते हैं, and again requesting you, कि अभी भी अगर पिछले classes नहीं देखे हैं, दस के करीब classes हो चुके है, पूरी playlist अवेलेबल है YouTube पर, मैं telegram group पर भी वो playlist डाल दूँगा आपके लिए, ताकि छूटे ना कुछ, ये छूट गया तो दिक्कत हो cause, which of the following can be caused by demand full inflation, demand pull और cost push आदेना, demand pull में, demand supply से जादा बढ़ जाती है, लोग जादा मांग करते हैं, और किसी भी दाम पर खरीदने तयार होते हैं, cost push के अंदर चीजों के दाम बढ़ जाते हैं, क्योंकि जो seller है, उसका या तो raw material महंगा हो गया, तो labor को जादा पैसा देना पढ़ रहा है, या तो जो seller है, जो बेचने वाला है, उसको tax जादा देना पढ़ रहा है, या वो जादा profit चाहता है, ये अगर याद है, आपको बहुत अराम से answer कर पाओगे, that I am sure, तो एक बार समझो, question क्या पूछ रहा है, और फिर उसको answer करो, अब देखो question की demand ये है, question क कह रहा है, कि आपको सारे पता होने चाहिए, आपके elimination technique को देख रहा है, question, कह रहा है कि rising interest rate, अच्छा जी, higher purchasing power, interest rate बढ़ने से एक बात बता हो जाया, interest rate बढ़ेगा, तो loan लेना आसान हो जाएगा, या मुश्किल हो जाएगा, loan लेना मुश्किल हो जाएगा, महंगा हो कहां से बढ़ेगी, महंगा ही तो कम होने लगेगी, logic है, तो fifth को eliminate कर दो, in those options where you find the fifth, eliminate them, outrightly, देखो, B, C और D हट गया, और यह तब ही समझाएगा जब आपने चीज़ें खुद से पड़ी है, आपने पड़ा था और आपने eliminate कर लिया, एक second, did you take more than one second to answer this question, बट इतने तक आ मार देते हैं, छक्का मार देते हैं, तो हम लगते हैं, हम सोचते हैं, कितना आसान था, आपको यह नहीं पता, सचिन तंदूल करने सालों की कितनी महनत करी है, तब जाके वो उस मुकाम तक पहुंचे, ऐसे ही, इस question को आप तभी answer कर पाऊगे, जब previous lectures आपने अच्छे से cover क रहे, अगर जैसे ऐसे महंगाई बढ़ रही है, वैसे वैसे तंखा बढ़ती रहेगी, तो जो seller है, जो service provider है, जो आपको कोई न कोई चीज बेच रहे है, उनके भी तो cost बढ़ जाएंगे, और क्योंकि उनके भी दाम बढ़ जाएंगे, तो cost बढ़ जाएगी, production की cost जैसे example दो, जैसे ऐसे आपका महंगाई बढ़ रही है, वैसे वैसे workers की salary बढ़ती रहे, 24,000 है तो 25,000 हो जाए, 25,000 हो जाए, 26,27 हो जाए, तो अब workers को जादा salary देनी पढ़ रही है, तो businessmen, आप जैसे consumer से ही तो इखटा करेंगे पैसा, तो यह आपका महंगाई को और बढ़ बढ purchasing power, यह आपका demand pull inflation को बढ़ावा देते हैं, purchasing power में आप ज़्यादा खरीद पाओगे, ज़्यादा demand कर पाओगे, और RBI और जब मैं आपको monetary policy और fiscal policy पढ़ाँगा तो यह first and second statement भी crystal clear हो जाएंगे कि क्यों है यह, correct answer A है, यह बात याद रहीगा, तो ऐसे questions, previous year questions हमारे लिए solve क जरूरी थे ताकि हमारे अंदर confidence आए, बिना पड़े किसी चीज़ को लेकर कभी भी confidence नहीं आता, पर एक बार पढ़ लेते हैं, तो बहुत confidence आता है, which among the following steps is most likely to be taken at the time of an economic recession, 2021 में question पूछा है, महंगाई, जो आपका मंदी है, not महंगाई, मंदी के समय पर, इन में से कौन से step लेने चाहिए, economic recession से जूजने के लिए, लडने के लिए, ये question आप से पूछा गया है, पहला है, cut in tax rates, accompanied by increase in interest rates, कि tax कम कर दो, और interest rate बढ़ा दो, क्या आप बात कर रहे हैं, अगर recession है, मतलब लोगों के हाथ में पैसा नहीं, मंदी है, याद गरो lockdown के बाद क्या हाल था, चलो, ठीक है, tax कम कर दिया, सरकार नहीं, ये अच्छी बात है, क्योंकि हमारे पास अब जादा पैसा बचेगा, business पर खर्चने के लिए, पर ये क्या कह रहे हो, interest rate increase कर दिया, अरे interest rate increase कर दोगे, तो गरीब इनसान, loan कैसे ले पाएगा, महंगा हो जाएगा, loan उसके लिए, ये आपका answer नहीं हो सकता, बलकि reduce करते तो समझ भी आता, increase in expenditure on public projects, चलो, सरकार road बना रही है, highway बना रही है, उस पे expenditure बढ़ा दे, खर्चा करने लगे, तो उससे एक चीज़ ये हो सकती है, कि आपके recession को दूर कर सकते हैं, जॉन मेनाड कीन्स की तियोरी आद है, जॉन के अंदर जब मंदी के अलाद थे, जब great depression था, कींद ने का, सरकार को पूरे economy की बागडोर समालनी चाहिए, control करनी चाहिए, और कोशिश करनी चाहिए, कि जादा से जादा पब्लिक प्रोजेक्स से लोगों को नौकरी दे, वहाँ पर Grand Hoover Dam बनाए था, इंडिया में भी तो ह अपने परिवार पर, खर्च पाते आरे मन रेगा, स्कीम तो इसलिए चला रहे न, तो यह तो सही हुआ, recession को दूर करने का यह बहुत, बहुत बड़ा रामबान है, it is a very very efficient method, increase in tax rates accompanied by reduction of interest rates, यह कैसे हो सकता है, तो उल्टा है, first statement का उल्टा कर दिया आपने, tax बढ़ाओगे, लोग जेब में पैसा कैसे बचेगा, यह काट दो, और D भी काटो, क्योंकि reduction of expenditure, अब सरकार भी खर्चा नहीं करेगे, तो कौन खर्चा करेगा, एक बात समझिए, इसलिए सरकार को खर्चा करना पड़ेगा, correct answer भी होगा, तभी जाकर, recession दूर हो सकता है, तभी जाकर, खर् package के दौरान सरकार ने का कि हम खर्चा करेंगे जाधा से जाधा, कही ना कहीं वो इस B option से जुड़ा हुआ नहीं है, of course है, recession को दूर करने के लिए, सरकार को command उठानी पड़ती है, correct answer भी है, यह देखो, which of the following is likely to be one of the most inflationary in its effect, similar question, UPSC ने repeat कर भिया, did we just see this question, हमने same सवाल, क्या कह रहे है, most inflationary, क्या past में ऐसा कोई question आया है, oh my god, 2013 में, 2013 में पूछा, फिर वही repeat करके, 2021 में पूछ लिया, UPSC is copying itself, well, it's our benefit, अगर UPSC ऐसा कर रहे है, आज किया है, आगे भी कर सकता है, थोड़ा मुश्किल बना सकता है, इनी से related terms को change कर सकता है, आगे पीछे, घुमा सकता है, घुमा सकता है के नी घुमा सकता, इसी लिए आपको ये बात याद रखनी है, इस पर question past में आया है, आगे भी question बन सकता है, please remember that, आगे चलें, inflation premium नाम का एक concept हम समझेंगे सबसे पहले, कि आखिरकार inflation premium क्या होता है, इसका correct answer तो आपको D देखने मिलेगा, budget deficit financing, inflation premium का topic समझाऊँगा, उससे पहले आपको, do you agree that Indian economy has recently experienced V-shape recovery, give reasons in support of your answer, ये question लिखना है, इस question का answer लिखकर मेरे को मेरे telegram पर भेदना है, मैं आपके लिए free में check करूँगा, हम अपने UPSC के courses में भी आपको answer checking provide करते हैं, पर आपके लिए as a benefit, as a teacher, I will be checking this question, मेरे को भेद देना, कह telegram group मैंने आपको बता दिया, वसु कटारा, study IQ, वहाँ पर मैं question post कर दूँगा, वहाँ पर comment का option आता है, उसमें आप post कर सकते हैं, अपने answers, I will evaluate, आपको feedback दूँगा, सही है, गलत है, अच्छा है, बुरा है, constructive criticism, यह नहीं कि इसे बुराई कर दिया, ठीक है, answer लिखते कैसे ह है, आपको introduction सबसे पहले शुरू करना होता है, लिखने से, और जो question बताया है, आपको 150 words में लिखना है, तो introduction के अंदर, शुरुआत में, आप basics बता दो, meaning बता दो, क्या understanding है, आपकी उस concept से वो बता दो, main body में question में जो पूछा है, उसको थोड़ा critically evaluate करो, कि सही है या गलत ह और finally conclusion के अंदर, निशकर्ष के अंदर, आप एक positive, एक सकरात्मक सोच से answer conclude करो, ताकि examiner को भी लगे कि हाँ, बच्चे की सोच बहुत अच्छी है, बच्चे में knowledge बहुत है और बच्चा properly चीज़ां सोच पाता है, ठीक है, अब हम शुरू कर रहे हैं बच्चे, question एक बार फ inflation का topic complete है, फिर हम कल business cycle पढ़ेंगे, अगली class में मतलब business cycle पढ़ेंगे, और उसके बाद एक नए topic से हमारा तीसरा pillar शुरू करेंगे, introduction और national income हमारा पहला pillar था, हमारा inflation आज complete हो जाएगा, कल तक ये दूसरा pillar होगा, मैं third pillar कराऊंगा, फिर आपको ऐसे धीरे-धीरे economics के हर important area को cover करातूँगा, चीक है, question देख लिया, answer लिख देना इसका, अब आओ, discuss करें, inflation premium के बारे में, inflation premium क्या होता है, inflation premium एक concept है, inflation premium, premium, और पूरा example से समझाओगा, आपको परिशान होने की जरूत नहीं है, मुश्किल है नहीं, inflation premium एक ऐसा concept है, जब आप normal rate of return, या rate of investment, जो आप investment करके पैसा कमाना चारे हो, calculate कर रहे हो, banking या investment की activity को करते हुए, आप जब देखते हो, कि actually मैं, आपने जो पैसा invest किया है, market में, आपने जो पैसा डाला है, market में, महंगाई उसका return खा जाती है, महंगाई उसका return खा जाती है, तो as an investor, you lose money, inflation kills your money, inflation आपके investment को, आपके return को खा जा रही है, जैसे मैंने FD में पैसा डाला, 5% interest मुझे मिल रहा है, पर economy में महंगाई 6% हो गई है, बढ़ गई है, और क्योंकि महंगाई इतनी बढ़ गई है, तो मेरे को तो negative return मिल रहा है, भी कम return मुझे मिल रहा है, on the other hand, इसका बिलकुल उल्टा, जब किसी borrower ने पैसा borrow किया है, उधार पे लिया है, and borrower has to return a lesser value, a lesser value than before, कि किसी ने उधार लिया, और उस time पर inflation इतना नहीं था, पर अब inflation बढ़ गया, और अब वो उधार चुका रहे हैं, तो जितना इन पैसा उन्होंने तब लिया था, उसकी value जादा थी, let's say तब 100 रुपे की value 100 रुपे ही होती थी, पर आज 100 रुपे की value 98 रुपीज आ गई है, क्योंकि inflation बाकी impact को खा गया, जैसे होता है न, कहते थे हमारे दादा दादी हमारे time में तो घी 5 रुपे का मिलता था, आज 500 रुपे का 1500 में खरीदो, तो value खतम होती जा रही है, but as a borrower, आपने 100 रुपे borrow किया था, और आज जब आप लोटा रहे हो तो उसी 100 रुपे की value बड़ी कम हो गई है, उस 100 रुपे में सिर्फ 98 रुपीज की चीज आती है, मतलब value कम हो गई है, तो 2 रुपे आप ये बचा ले रहे हो, आपने तो 100 रुपे लिया था, और 98 रुपे वापस कर रहे हो, technically, आपको लगेगा सर, मैं तो पूरा 100 रुपे का note लिया था, मैं 100 रुपे ही वापस कर रहा हूँ, आरे उस 100 रुपे की note की value कम हो गई है, जैसे for example, हम 30 साल, 40 साल पहले, 50 साल पहले 1000 रुपे में तो पूरा कर रहे हो न, अगर उधार आपने अभी ज्यादा amount का लिया है, inflation बाकी amount का impact खा जा रहे है, तो technically आप 98 नहीं चुका रहे है, आप 100 ही चुका रहे हो, पर उस 100 की value बड़ी कम आ गई है, महंगाई उसको erode कर गई है, खा गई है, और जो value कम आ गई है, और जो आपको कम पैसा payback करना पड़ रहे है, उधार में जो लिया था, और कम पैसा देना पड़ रहे है, क्योंकि महंगाई borrower को या debtor को फाइदा दे गई, उस पैसे को inflation premium कहते हैं, क्या आपने 100 रुपे लिये थे उधार, 98 वापस कर रहे है, दो का तो benefit हुआ, वो 2 रुपे आपके लिए premium है, वो 2 रुपे आपका benefit है, क्योंकि currency की value erode हो गई है, currency की value घट गई है, currency की value कम हो गई है, note की value, currency की value आम तौर पर जितनी होती थी, उससे कम हो गई है, मैं बार-बार इस बात को repeat कर रहा हूँ, अब clear हो गया, inflation premium concept क्या होता है, आगे चले, अब miscellaneous topics को explore करते हैं, कई सारे miscell topics हमें पढ़ने हैं, सबसे पहला miscellaneous topic होगा आपका, inflation premium के बाद, producer price index, consumer price index पढ़ा था, wholesaler price index पढ़ा था, अब producer price index पढ़ो, ये क्या है, और इस से जुड़े हुए क्या question बन सकते हैं, PPI से जुड़े हुए कौन से सवाल बन सकते हैं, producer price index measures the change from the perspective of producer, consumer price index किसके perspective से महंगाई को ना पढ़ा था, change को देख रहा था, consumer के, WPI, wholesaler के wholesaler price index, थोक व्यापारी के, और जो manufacturer है, जिसने कोई चीज बनाई है, consumer है जो चीज खा रहा है, अब ये remote है, मैं consumer इस remote को इस्तमाल कर रहा हूँ, wholesaler ने ऐसे लाखो remote अपनी factory में रखे होंगे, wholesaler अलग-अलग producer से खरीदे होंगे, पर actually कोई ना कोई producer या manufacturer होगा, जिसने remote बनाया होगा, मैं उसके level पर अगर महंगाई ना पूँ, तो ये producer price index की category में आता है, producer price index measure, price changes from the perspective of the producer, CPI, consumer के buyer के perspective से देखता है, ये producer के perspective से देखता है, ये देखता है कि producer के level पर चीजों के बनने क दाम कितना बढ़ गया है, जो भी goods, जो भी service प्रोवाइड की जा रही है, market में कितने का बिकरा है, अगल पिछले साल वो 30 रुपे का था, आज वो 36 रुपे का बिकरा है, मतब there is a 20% increase in price, साफ दिख रहा है, 20% दाम बढ़े है, पस यही तो नापना था, पता चले है कि क्या महंगाई, consumer के level पर भी बढ़ी है, या producer के level पर भी बढ़ी है, यह देखना जरूरी था, इसके अंदर भी goods and services दोनों को देखते हो, WPI में सिर्फ goods को देखते थे, consumer price index में goods और service दोनों को देखते थे, तो it is similar to consumer price index, यह question बन सकता है, जो question बन सकते है समभावित, उन पर हम discussion क कर रहे हैं, 2014 में भारत सरकार ने बी एन गोल्धर कमिटी बनाई थी, क्या नाम था, बी एन गोल्धर, कौन से year के अंदर बनाई थी, 2014 के अंदर, अब काम क्या था, बी एन गोल्धर कमिटी का कुछ तो इन्होंने recommend किया होगा, बी एन गोल्धर कमिटी ने कहा, कि whether or not PPI should replace W क्या हम, WPI की जगे, अब PPI का इस्तमाल करें, अपनी methodology चेंज करके, हम PPI का इस्तमाल करें, WPI की जगे, अपनी methodology चेंज करके, तो whether or not PPI should replace WPI, PPI को yes बोलें, WPI को no बोलें, wholesale price index को no बोलें, PPI को yes बोलें, WPI को no बोलें, क्या होना चाहिए, ये देखने का काम, बी एन गोल्धर कमिटी को दिया गया था, कमिटी ने कहा, कि अगर WPI से PPI shift करोगे, तो experimental basis पर कर सकते हो, experiment कर सकते हो, कि महंगाई का impact कितना पता होगा, कितना होगा, कितना पता चल सकता ह है, on an experimental basis you can do it, experiment करने के लिए, देखते हैं, करके देख लेंगे क्या दिक्कत है, उसके इलावा, base year 2011-12 होना चाहिए, services इसमें include होनी चाहिए, और इसमें important export और import items भी include होने चाहिए, जो इंडिया से produce होकर बाहर जाते हैं, या बाहर से produce होकर इंडिया में आते हैं, तो 2011-12 क data हो, 2011-12 के data के हिसाब से आप ये index बनाओ, services को भी include करो, services को भी include करो, और export और import को भी include करो, services को include करो, export and import को भी include करो, अगर तुम PPI को use करना है, by replacing WPI, क्योंकि देखो, इंडिया एक लौता थोड़ी ना है, जो ये सोच रहा है, अगर mains में question बनता है, producer price index के उपर, तो आपको बताना होगा, कि कई सारे advance देशों में, जैसे USA के अंदर, या कई सारे छोटे-छोटे emerging economies, चाहे Europe के हो गए, चाहे Asia के हो गए, चाहे South America के हो गए, जो अभी अर्चवस्ता हैं आगे बढ़ रही है, उन्होंने PPI का इस्तमाल करना शुरू किया है, W P.I. के मुकाबले, जादा accurate information देता है, अब आप सोचो, PPI के level पर producer जो कोई चीज़ खुद बना रहा है, आप उसके level पर महंगाई ना पोगे, तो आपको कितना अच्छा और कितना accurate data मिल पाएगा, रादर देन wholesaler के level पर, आई ही बात समझ मैं, बात समझ आ रही है, अब आ data जादा accurate producer के level पर मिलेगा, जिसने वो चीज़ बनाई है, और अगर उस level पर महंगाई बढ़ रही है, तुरंत government अगर control करने की कोशिश करेगी, महंगाई control करने की कोशिश करेगी, producer के level पर, अभी क्या करती है, कई सारे छोटे छोटे producer, मतलब एक गाउं है, गाउं में 20 ल क्यों करते हो, wholesale level पर कितनी महंगाई है, अरे producer level पर करो न, जादा accurate और जादा pinpoint कर पाओगे, महंगाई कितनी है, ये बाकी देशों में हो रहा है, US में हो रहा है, तो इंडिया क्यों नहीं कर सकता है, in fact, international monetary fund भी recommend करता है, PPI के इस्तमाल को, WPI की जगे inflation को नापने के लिए, तो IMF तक कह रहा है, देखो, America कर रहा है, कई सारे emerging economies कर रहे हैं, सरकार ने BN Golder Committee बनाई, उन्होंने भी कहा experiment करके देख सकते हैं, IMF ने भी कहा कर सकते हैं, तो करो, क्या दिक्कत है, you can do it, others are saying, government को इस पे एक बार review करना चाहिए, ये है मुद्दे की बात, क्योंकि WPI, हलाक मैं भी 2011-12 का BCA रखेंगे, अचा WPI में services नहीं आती है, CPI में services आती है, PPI में producer price index के अंदर भी आपको services देखने मिलेंगी, ये खासियत है, अचा CPI के अंदर food items को जाधा देखा जाता है, producer के level पर food items के दाम को देखो, और अभी बच्चे ने question पूछा है, कि सर आपने question solve कर आता है था कि consumer price index के अंदर food items का जाधा वेटेज है, हाँ, बिल्कुल बेटा मैंने करा है था, ये वाला कह रहे हो आप, food items के अंदर जाधा वेटेज है, CPI में 45-46% बेटेज food items को मिलता है, WPI में 25% के आस-पास, ये आपने सवाल पूछा, उसका भी मैंने आपको साथ- करो, WPI की जगे PPI यूज़ करना शुरू करो, जाधा बेटर होगा, इसको निकालना जाधा बेटर होगा, अच्छा, एक mains में question बन सकता है, WPI, CPI, और PPI के उपर difference में, मेरे को पूरी उमीद है, mains में एक सवाल इस पर बन सकता है, और methodology चेंज करने के लिए पूछ सकते हैं, तो क्या answer करोगे, सबसे पहली बात तो, WPI के अंदर 697 items है, CPI के अंदर approximately 200 items है, जिसमें food, transportation, जो साबुन जिससे नहाते हो, जो कपड़े पहनते हो, जूते पहनते हो, टीवी, फ्रिज, ये सब CPI के level पे आता है, ठीक है न, PPI का अभी index तयार नहीं हुआ है, तो ऐसे items कितन में आएंगे, there is no complete guarantee, बट हाँ, WPI में goods, CPI में goods and services, और PPI में goods and services आएंगे, इसकी guarantee है, अब आपसे base year पर सवाल पूछा रा सकता है, WPI का base year है, 2011-12, 11-12 financial year, CPI का base year है 2012, और PPI का भी, 2011-12, आप रखने की उमीद है, expectation है, base year रखने की उमीद है, expectation है, food items का weightage, PPI के अंदर अभी है, food items का weightage कितना होगा, पता नहीं है, WPI में nearly 25% है, और CPI में nearly 45-46% है, ये question बन सकता है, अब ऐसे सवाल आपके exam में पूछ सकते हैं, WPI का data बहुत centralized तरीके से collect होता है, centralized तरीके से collect होता है, CPI के data में, गाओ, गाओ, मंडी, मंडी जाते हैं, मैंने बताया था, 1100 से जादा, 1181 गाओं में जाकर, और कई सारे towns, कस्बों में जाकर, CPI का data, CPI combined का data इखटा किया जाता है, तो 1100 प्लस, rural and urban areas में जाकर, गाओं के इलाखे, और 1100 के करीब शहरों में जाकर, शहरों के इलाखों में जाकर, डेटा इखटा किया जाता है, तो यह जादा decentralized है, गाओं गाओं घूम के data इखटा किया जाता है, पी पी आई भी काफी decentralized होगा, यह भी काफी decentralized होगा, यह हमें expectation है, उम्मीद है, काफी decentralized data बनाया जाएगा, ठीक है न, CPI का जो inflation का data है, इसको RBI यूज़ करता है, WPI को अब RBI यूज़ नहीं करता, देश का inflation देखने के लिए, it is not being used anymore, WPI का data पहले यूज़ होता था, आजकल CPI का data यूज़ होता है, अब WPI का data का फायदा यह है, कि बड़ी तेजी से 14 दिन के अंदर data आ जाता है, data quickly available, data is available quite quickly, बहुत तेजी से जल्दी से data आ जाता है, यहाँ पर gradually, slowly, धीरे-धीरे data आता है, और PPI का भी हमने एक बार भी data नहीं निकाला है, BN Golder Committee निकाया, experimental basis पर इसको शुरू किया जा सकता है, यह exam में सवाल बन सकता है, प्लीज यह याद रखियेगा, ठीक है न, एक और चीज, CPI, consumer level पर, final production की stage पर, चेक किया रहता है, PPI, producer की level पर, शुरूआती stage पर, और WPI, एक एक production की stage पर, जिसमें आपका wholesale की stage आती है, उस stage पर review करता है, यह बात ध्यान रखेगा, तो यह question exam में बन सकता है, हम कह सकते हैं, CPI एक अच्छा method है, measure है, inflation को नापने का, WPI के मुकाबले, और RBI भी इसे use करती है, monetary policy decision लेने के लिए, क्योंकि काफी reliable माना जाता है, reliability काफी ज़्यादा है, CPI के अंदर कई सारी चीज़े आती है, जैसे, मैंने बताया 200 plus items है, अगर उन 200 items को आप देखेंगे, कई सारे items है, जो की rural basket में, कई सारे urban basket में है, अब यह 200 जो items है, इसमें भी change आ गया है, change क्या है, necessary change क्या है, मैं बताता हूँ, आपको मैंने बताया 200 plus items है, यह पहले होता था, CPI के अंदर, आज के time में, CPI के अंदर, क्योंकि core CPI के में बात कर रहा था, CPI आपको शहरों के लिए, गाउं के लिए, दो areas के लिए देखने मिल रहा ह के लिए और urban areas के लिए, अब कितने-कितने items आते हैं, एक बार इसको review कर लेते हैं, 448 items rural basket में आते हैं, मतलब गाउं के अंदर, जो 448 items का price देखा जाता है, review किया जाता है, शहरों के अंदर 460 items का price review किया जाता है, कभी भी inflation नापते हो, तो एक दो item का नहीं, कई सारे items का average निकालते हो, price पहले के मुकाबले कितना बड़ा है, यहाँ पर 460 items है, 460 items आपके अर्बन basket में, शहरों के अंदर जादा खर्चा करते हैं, जादा type के खर्चे होते हैं लोगों के लिए, गाउं के अंदर कम खर्चे होते हैं, कम type के खर्चे होते हैं लोगों के लिए, और इसी वज़े से इस पर सवाल बनने की future में भी उमीद है, अब हम inflation targeting CPI के basis पर करते हैं, कमिटी का नाम इसमें आता है, जिसको prelims में पूछा जा सकता है, वो है उर्जीत पतेल कमिटी, RBI ने कमिटी बनाई थी, center government और RBI ने मिलकर, 2015 से उनके द्वारा monetary policy कमिटी बनाए गया और बोला कि CPI combined को use करेंगे ना कि WPI को इंडिया के अंदर inflation नापने के लिए, और आज आप CPI combined के data के एसाब से देश में monetary policy को target करते हैं, 2012 को base year मानके, पहले 200 आइटम होते थे, अब items की list बढ़ गई है, जादा items आ गए है, food and beverage nearly 46% के आसपास है, ऐसे ही है आपका पान, तबाक शराब, मदीरा, इस पर जो पैसा खर्चते हो, कपड़े, जूते खरीदने पर, घर के किराये पर, fuel and lighting, fuel and lighting मतलब पेटरोल, डीजल, बिजली, पानी, इनका खर्चा, और ऐसे कई सारे छोटे-छोटे miscellaneous खर्चे, CPI के list में आते हैं, और CPI एक जादा accurate data बनता है, ठीक है मोहित पूच रहे है सर, मांग, पाकिस्तान क्यू नहीं कर सकता है, बेटा आपसे एक सवाल है मोहित, आप पकिस्तान में जो administrative service होती है, उसकी तयारी कर रहे हो, या Indian administrative service की तयारी कर रहे हो, ये बता रिये है, इंडियन की कर रहे हो ना, तो इंडिया के लिए प्रिपेर करो अब देखो कभी भी हमारी जिंदगी भी और हमारी एकॉनमी भी एक सीधी लकीर के तौर पे आगे नहीं बढ़ती है लीनियर ग्रोथ नहीं होती है बरकी कभी उतार आता है कभी चड़ाव आते हैं कभी ऊपर जाती है एकॉनमी कभी पीक हिट करती है अपना और कभी बहुत लो पोजिशन पर भी जाती है यह बहुत नॉर्मल और नाचुरल चीज है इंडिया की एकॉनमी के लिए अब जब दिमांड कम करर रहे थे चीजों की दिमांड भी पूरी नहीं हों पारी डिमांड अपने आप में कम भी हो गई थी इंडिया जैसी एक एकॉनमी जो अभी डेविलपेंग निचर की है जिसमें बहुत ज़ादा आबादी है वर्ल्ड की सबसे बड़ी पॉपुलेशन है उसकी अगर growth अगर इस टाइम पर रुक जाएगी तो देश तरक्की नहीं कर पाएगा इसलिए हमें अपनी economy को recession या मंदी के हालात से उठा कर growth के हालात पर डालने और थोड़ी बहुत महंगाई अगर देश में हो भी तो चलता है in fact RBI की monetary policy committee के द्वारा ये कहा जाता है कि inflation को महंगाई को 2-6% की range में रखना है that every year price should increase minimum by 2% maximum by 6% अगर ऐसा हो रहा है कि 6% से जादा prices उपर जा रहे हैं तो वो economic growth को negatively effect करता है negatively impact करता है ये बात याद रखेगा आशुतोष कह रहे है सर previous year question भी कभी कभी करवाईएगा अरे भाई आपने कल की class नहीं देखी है क्या आप बिना देखे बोल रहे हो कि ये क्या बात हुई ये कैसी बात है पहले कल की class तो देखी आपसे हाज जोड के विंती है दरख्वास्त है previous lectures की पूरी playlist पड़ी है YouTube पे आपके लिए ये free में series available है इसका फायदा क्यों नहीं ले रहे हैं ये तो वही बात हो गई कि अपने पैर पे कुलाडी मार रहे हो तो आशुतोष जी आपसे निवेदन है पिछले lectures देखिएगा questions कराए गए है ठीक है न रीफलेशन भी बता दिया था आपको मैंने एक बार फिर से repeat करा दूँगा आप पहले के lectures देखे नहीं हो और आके अब पूछ रहे हो disinflation, reflation क्या होता है एक बार फिर repeat करा दूँगा तो business cycle की बात कर रहा हूँ अब economy में कई बार होता है कि demand बहुत जादा बढ़ रही है production बढ़ रहा है और जिस वैसे economy growth के रास्ते पे जा रही है जैसे इंडिया 2006-2007 के आसपस ये growth हासिल कर रहा था but 2008 के अंदर world की economy एक बड़ी crisis से गुजरी आज से 15 साल पहले जहाँ पे अमेरिका के अंदर US economy के अंदर recession आया अब अमेरिका की अर्थवस्था में recession आने की वज़े से आपको देखने मिलेगा पूरी दुनिया पूरी दुनिया की economy जो interconnected थी American economy के साथ क्योंकि globalization का जमाना है ग्लोबलाइज हो चुकी है पूरी दुनिया इस वज़े से आपको देखने मिलेगा अमेरिका में कुछ हुआ impact इंडिया पे आया जब भी हम growth और development की बात करते हैं तो हम यह जरूर देखते हैं कि interdependence है दुनिया के अंदर economies में आपस में अर्चिवस्ता हैं interdependent है कभी कभार economy growth के रास्ते पे जाती है और कभी कभार economy depression के रास्ते पे जाती है और उससे recover करना economy की growth के लिए बहुत ज़्यादा जरूरी होता है जब मैं depression in economy की बात करता हूँ depression शब्द का मतलब क्या है यह हमारा वो दिमागी depression नहीं मानसिक depression नहीं है depression का मतलब है कि अचानक से बहुत तेजी से economy की growth negative में जाने लगे अगर इसका example दू में दुनिया में एक बारी world economy depression में जा चुकी है 1929 के अंदर depression world economy में एक बारी 1929 में हुआ है जहाँ पर अमेरिका में world war 1 1914 से 1918 के बीच में तो चला विश्यूद एक उसके खतम होने के बाद world war में अमेरिका ने बहुत फायदा उठाया Germany को Britain को दोनों को हतियार बेचे दोनों को war के equipment बेचे और खूब पैसा कमाया अब उसके बाद जब 1918 में world war 1 खतम हो गया उसके बाद अमेरिका की economy में जहां पर नए नए बिजनेस खुल चुके थे बिजनेस ने बहुत लोन लिया था और उन्हां लग रहा है कि growth तो बस चल चलती जाएगी चलती जाएगी ऐसा नहीं हुआ 1928-29 में अमेरिका की economy नीचे की और जाने लगी जो लोन लिया हुआ था बिजनेस ने वो बिजनेस लोन चुका नहीं रहे थे जिन बैंकों से लोन लिया था उनके पास पैसा आ नहीं रहा था इसलिए अमेरिका की economy growth के रास inflation level महंगाई का स्तर कम होने लगता है और लोगों की income level बहुत कम हो जाती है डिमांड economy में negative की और जाने लगती है decelerate करने लगती है मतलब चीजों की demand कम होने लगती है अब जह मैं पैसा नहीं तो चीजों की demand करोगे कैसे अच्छा आपके पैसा नहीं है businessman के पास पैसा नही की salary नहीं दे पाएंगे और unemployment और भी बड़े level पर बढ़ेगा unemployment rate काफी fast तरीके से बढ़ने लगेगा not just that, आपको देखने मिलेगा, businesses को आगे बढ़ाते के लिए, बढ़ावा देने के लिए to continue or to keep the businesses growing, production houses जो है, वो लोगों को नौकरी से निकाल देंगे, job से हटा देंगे क्यों? production cost कम आए अरे factory ज़्यादा cost पे चलेगी तो factory चली नहीं पाएगी कम cost पे लेकर आना है ताकि competitive बन सके market के अंदर ऐसी economic situation में किसी भी country में crisis आ सकता है, depression in economy की वरिया से crisis आ सकता है और सरकार का economy की growth के उपर कोई control नहीं बचता जैसे great depression 1929 में हुआ था इसलिए सरकार का involvement होना जरूरी है इसलिए आपको याद होगा मैंने बताया है, RBI monetary policy follow करता है और finance ministry fiscal policy follow करता है, इन दोनों economic policies के माध्यम से हमारे देश के अंदर कभी भी ऐसा recession आएगा कभी भी depression आएगा recession और depression में फर्क क्या है ये मन में सवाल आ रहा होगा recession जब दो quarter मतलब तीन महीने, तीन महीने मतलब टोटल छे महीने से economic growth कम होती जा रही है और depression जब वो extreme form ले ले जब economic growth negative में चली जाए जब economy suddenly dip करे तो वो depression है और एक बारी दुनिया में great depression हुआ है that is in USA तो इस टाइम पर सरकार का government का बहुत बड़ा रोल होता है अगर आपको पहली हमारी class याद है जहां पर मैंने john manard keens की बात करी थी एक बड़े प्रसिद्ध, बड़े famous economist है नहीं पता तो देख ले ना previous lecture उस उन्होंने ये कहा कि अमेरिका जब depression का सामना कर रहा था जब लोगों के पास businessmen के पास पैसे नहीं थे लोगों के पास खाने के पैसे नहीं थे jobs नहीं थी तब सरकार ने project शुरू करे थे इसे अमेरिका में शुरू हुआ Grand Hoover Dam एक बड़ा बांध बनाया और कोशिश की गई कि लोगों को उससे नौकरिया मिल सके, रोजगार मिल सके, employment मिल सके employment तो मिला ही मिला उस डैम के create करने से agriculture परपस के लिए पानी भी हम दे पाए factories और industries के लिए पानी दे पाए ताकि industrial growth हो सके, factories की growth हो सके और agriculture production भी बढ़ सके irrigation facility सी चाई की सुविदा मिलने के बाद अमेरिका recovery के रास्ते पर गया depression से बचने के लिए सरकार को बहुत बड़ा role play करना पड़ता है जहांपे government को expenditure करना पड़ता है किसी भी economy किसी भी अर्थवस्ता की growth को बढ़ावा देने के लिए अब अगर ऐसा depression किसी भी economy में आता है तो government कई बार क्या गरती है जनता को free में पैसा बाटती है या कुछ काम करवाती है इंडिया में इंडिया की economic growth चलती रहे इंडिया में लोगों के पास पैसा आता रहे सरकार में शुरू की है प्रदान मंत्री किसान सम्मान निधी 6000 रुपे किसानों को per year basis पर दिये जाते है मतब अगर चार-चार महीने में 2000 रुपे दिये जाते है 2000 प्लस 2000 प्लस 2000 कितना हुआ जी 6000 and not just that महात्मा गांधी National Rural Employment Guarantee Act है कि 100 दिन का 100 डेस का guaranteed आपको काम मिलेगा अगर काम नहीं दे रही सरकार तो उसका पैसा देगी ताकि आप अपने परिवार को पाल सको doesn't that sound good isn't that amazing सही तो है ये इसलिए हमारी economy कभी ऐसी situation में ना जाए उसके लिए proactively हम काम करते है हमारी RBI Reserve Bank of India का तो जिम्मेदारी है कि depression में economy ना जाए एक normal level of inflation रहे inflation थोड़ा 2% भी ठीक है 6% तक ठीक है 2-6% की range में रहना चाहिए ये बात ध्यान रखेगा तो अगर 1929 जैसा अगर फिर से depression दुनिया में repeat हुआ तो अब क्या-क्या prevention लिए जा सकते हैं मैंने बता है सरकारों को खर्चा करना होगा government को front seat लेनी होगी driving seat लेनी होगी किसी भी economy की ताकि economy depression से बच सके अच्छा एक बार economy को आप depression से बचाते हो तो economy तो नीचे slide होने लगी है देखो ना पहले peak था पहले आपकी economy तरक्की के रास्ते पे थी फिर depression आया अब वो recovery phase में जा रही है अब जो भी damage हुआ economy को जो भी लोग की demand कम होई है लोग tax कम पे कर रहे थे सरकार को पैसा कम मिल रहा था जो नौकरिया जा रही थी अब दीरे दीरे वो situation सुधरती जाएगी एन economy by pushing itself tries to come out of the recession और depression अपने आपको recovery के रास्ते पे डालने की कोशिश करती है ताकि economy survive कर सके production बढ़ सके depression, recession और slowdown जैसे term को हटा कर growth के term पे आ सके growth के रास्ते पे आ सके इसके लिए RBI monetary policy चलाता है इंडिया में उसकी class होगी कुछ दिन बात और fiscal policy चलाती है ministry of finance उसकी भी class होगी ताकि demand को बढ़ावा दे सके लोग खरीद है shopping करें जाके हम जैसे लोगों का आम जनता का personal consumption बढ़े businesses के दौरा business में investment बढ़े कम interest rate पर लोगों को loan मिल सके और businesses में loan का पैसा invest करके businesses को grow कर सके और लोगों को job पे रखें जब businesses grow करेंगे नई shop खुलेंगे नई factories खुलेगी production का पूरा infrastructure सुधरेगा तभी जाकर आपको देखने मिलेगा कोई भी economy growth के रास्ते पर जा सकती है तो recovery के लिए economy में slowdown को दूर करना जरूरी है जिसमें governments का रोल बहुत important है government private sector को push देगी ऐसा नहीं है private sector कुछ नहीं कर रहा private sector को push कौन दे रहा है loan सस्ते interest rate पर कौन दिलवार है government और RBI के decision पर ऐसा हो रहा है ताकि total demand बढ़ सके और production level बढ़ सके हमें production इसलिए बढ़ावा देना है क्योंकि सरकार सबको नौकरी नहीं दे सकती private businesses जो इनके पास investment आ रही है वो लोगों को जरूर jobs दे सकते हैं पैसा कमाएंगे तो tax भी तो बढ़ेंगे तो सरकार के पास tax भी आएगा तो unemployment rate को कम करना इस तरीके से किया जा सकता है ताकि लोगों की जो income level है it increases in a certain way जब production बढ़ेगा supply बढ़ेगी जादा quantity market में available होगी चीजों के तो जो दाम बढ़ते जा रहे थे अच्छा कोई चीज महंगी क्यों होती है अभी टमाटर का rate बहुत महेंगा हो गया था ना वाइ what was the reason because existing जो उसकी crop थी फसल थी वो खराब हो गई इस वज़े से टमाटर के rate बढ़ने लगे मतलब demand इतनी थी और supply इतनी हो रही थी हमने क्या किया दीरे दीरे supply बढ़ाने की कोशिश करी हमने कोशिश करी दूसरे देशों से टमाटर खरीद कर इंडिया में introduce करने की तो हमने basically टमाटर की महेंगाई बढ़ते वे दाम को control किया right अब ऐसे ही economy के अंदर unemployment बहुत बढ़ गया है लोगों को loan दे रहे हैं ताकि वो invest करें उनको tax में छूट दे रहे हैं ताकि वो invest करें जो पैसा tax में दे दिया जाता था government वही पैसा लगाएगी हमारे भलाई के लिए हमारे लिए incentive शुरू करेगी जैसे एक और example देता हूँ lockdown के दौरान recovery phase को बढ़ावा देने के लिए आत्म निर्बर बारत package आये था आत्म निर्बर बारत package lockdown के टाइम पर economic growth को वापस push करने के लिए PM स्वर निधी योजना आई थी PM स्वर निधी योजना और अगर आप daily newspaper पढ़ते हैं तो आज के अख़बार में आपने पढ़ा होगा स्वर निधी scheme को government extend कर रही है हम पहले एक initiative चलाते थे जिसका नाम था daily economy news उसके अंदर मैं रोज की economic खबरों को पढ़ाता था करवाता था उसके अंदर ऐसी topics में उठाता था अब उसी से जुड़ा हुआ एक topic बता रहो आज ही के अख़बार में आया ministry of housing and urban affairs ने prelims में question बन सकता याद रखिएगा एक नया target शुरू किया है उन लोगों को जो ready लगाते हैं जो दुकान लगाते हैं street vendors हैं जो पट्रियों पर दुकान लगाते हैं जो street vendors है न उनके लिए उसकीम का नाम है PM सुवनिदी स्कीम कोविड lockdown के दौरान शुरू हुआ था अब सरकार ने इसे extend किया है कि 63,63,63,00 नए loan हमें December के end तक provide करने उन लोगों को जिनका lockdown की वज़े से business ठप पड़ गया था पिछले 3 साल पहले जो ये स्कीम शुरू हुई थी इसने 39,00,00,00 लोगों को आज तक फायदा दिया है एक बर मैं लिख भी देता हूँ आपके लिए जो भी 6 महिने के आसपास उसे कम का टाइम बचा है उसमें ये चाहती है ministry of housing and urban affairs question क्या बनेगा scheme कब शुरूई थी 2020 में originally 2 साल के लिए शुरूई थी पर extend कर दिया गया अब तक 50,00,00,00, 39,00,00,00,00 लोगों को दिये हुए है अब तक 63,00,00,00 और हमें ले जाने हैं बाटने है और disburs करने हैं हमारे देश में गरीबों के लिए जो street vendors जो दुकान लगाते हैं, ready लगाते हैं उनके लिए ये निया target शुरू किया है गई थी, इंडस्ट्री और सर्विस सेक्टर दोनों में नेगरिटिव ग्रोथ आ गई थी, अगरी कल्चर फिर भी पॉजिटिव ग्रोथ दे रहा था, तो इसी लिए ये स्कीम शुरू की गई थी, स्ट्रीट वेंडर आत्म निर्बर निदी स्कीम, जिसे शॉर्ट में स्वनिदी स्कीम कहते हैं, कोविड-19 पैंडमिक से इनकी दुकाने बंद पढ़ गए थी, उन्हें 10,000 रुपे का स्मॉल वर्किंग कैपिटल लोन दिया जा रहा है, स्मॉल वर्किंग कैपिटल मतलब कम बिजनिस के डे-to-day के खर्चे, रोज-मर्रा के खर्चे पूरे करने के लिए जो लोन दिया रहाता है, उसे वर्किंग कैपिटल कहते हैं, तो स्मॉल वर्किंग कैपिटल लोन ये दिया जाएगा हमारे देश के अंदर अलग-अलग लोगों को, शुरुआत में अचीव किया, और अब टार्गेट और बड़ा लेकर आए हैं, ताकि इंडिया में और जाधा एकॉनमिक ग्रोथ, एकॉनमिक डेवलप्मेंट हासिल कर सके, ताकि एकॉनमी हमारी जाधा से जाधा तरक्की के रास्ते पर जा सके, इसी लिए बच्चे स्वानिधी स्कीम को शुरू किया गया था, इंडिया के अंदर, और इस पर क्वेशन बनना एक बहुत-बहुत-बहुत बड़ी पॉसिबिलिटी है, नेक्स्ट यहर प्रिलिम्स के अंदर, और मेंस में इसको आप कोट कर सकते हो, बता सकते हो, इतने लोन दिये जा चुके है, मिनिस्ट्री आफ की बात से, इंडिया के अंदर, 0% possibility है, जीरो, 0% possibility, कि इंडिया में, मंदी के हालात आएंगे, क्योंकि हमारी इतनी बड़ी population है, फल्ती-फूल्ती population है, which will pull out India from any sort of recession तो हम वैसे ही बहुत positive तरियास्ते पे जा रहे हैं पर हमें recovery को और तेज करना है और growth के रास्ते पे जाना है ताकि हमारी economy maximum growth कहा जाता है double digit growth हासिल करनी है 10% और उससे जादा और चाइना ने 1970 और 1980 में जो growth हासिल करी थी वही अगर रास्ते पे जाना है इंडिया को तो 10-12% की growth हमें देखनी होगी तब ही जाकर 2070-80 तक इंडिया दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी economy बन पाईगी अमेरिका को पीछे छोड़ कर तो बस मैं यही मुद्दे की बात बतान चारूं कि हम recovery के रास्ते पे हैं हमने काफी सारे slowdown, काफी सारे recession पिछले कुछ time से देखे हैं 2008 में एक मंदी आई थी अभी फिलाल एक recession मंदी आ रखी है economy के अंदर तो हमारे देश में अगर हम tax में छूट देंगे अगर हम interest कम interest पे loan देंगे तब जाके economy में recovery होगी but interest के साथ problem यह होती है कि आपने बहुत कम कर दिया rate of interest bank loan का तो महंगाई अचानक से बढ़ने लगती है हम अब balance करके चलना है ताकि बहुत तेज inflation भी ना बढ़े और inflation बढ़ने की वज़े से जो growth पे रुकावट आती है महंगाई की वज़े से जो growth पे रुकावट आती है वो भी ना हो एक balance situation में हमारे देश हमारी economy recover कर सके recovery हो सके तब ही हम recession के रास्ते से बहार आ सकेंगे और मैंने क्या बता है economy circle की तरह एक cycle की तरह चलती है कभी नीचे तो कभी उपर एक phase होता है जिसमें economy उपर के रास्ते पे जा रही है accelerate कर रही है तरक्की कर रही है उसे हम कहते हैं boom का phase जहां पर उपर की और fluctuate करती है economy slowdown, recession या depression से बाहर आते हुए slowdown का मतलब है economy growth कम होना 6% से 5% हो गई 5 से 4 हो गई recession का मतलब है कि अचानक से economy growth कम होना लगातार 2 quarter में लगातार 6 महीने तक depression का मतलब है कि negative growth हासिल कर जाना अगर इन से बाहर आना चाते हो तो growth के रास्ते पे जाना है और boom वो positive growth का रास्ता है जहां पर economy बहुत तेजी से growth करती है, employment level बढ़ता है लोगों के पास jobs होती है, लोगों का income level बढ़ता है और हाँ, महंगाई भी बढ़ती है अब एक बात बताओ, आप gas पे कुछ बना रहे हो आपने full gas पे cook करना शुरू किया अगर एक limit से जादा gas की जो flame है वो तेज रहेगी और जादा समय तक तेज रहेगी तो क्या होगा, खाना जलेगा या नहीं ऐसे economy में बहुत जादा अगर growth होती रहे, inflation बढ़ता रहे तो economy heat up कर जाती है जैसे खाना जल जाता है, economy के अंदर भी बहुत जादा negative consequence होते हैं आपको inflation अगर बढ़ रहे है तो growth को भी बढ़ाना है, दोनों को balance रखना है हमेशा boom जो है वो positive results नहीं आद लाता, क्यों? क्योंकि अमीरों की income बढ़ती जाएगी अडानी, अंबानी, टाटा, महिंद्रा ये grow करते जाएंगे पर आम जनता देश की वो नहीं grow कर पाएगी और उस वज़े से उनका level of income grow नहीं हो रहा महिंगाई बढ़ती जा रही है चीजों की demand बढ़ती जा रही है supply होतनी है नहीं और जिस वज़े से economy में prices बढ़ते रहेंगे तो boom जो है, exceptional growth भी जो है वो गरीबों के साथ अगर inclusive growth ना लेकर आए एक तर्म मैंने बोला अभी inclusive growth inclusive growth का मतलब है कि सिर्फ अमीर अमीर नहीं होते जाएं गरीब भी जादा से जादा financial inclusion, financial benefit शेर करें तो जब inclusive growth आएगी जब सब को समान रूप से एक जैसे रूप से growth का मौका मिलेगा only the rich are not getting richer even the poor are getting richer because their standard of living is increasing ये इंडिया ने miss कर दिया 1991 के बाद से in the last 30 years although हमारे देश में as per various reports गरीबी कम हुई है BPL, below poverty line लोगों की संख्या कम हुई है पर जितना massive चाइना ने गरीबी खतम करी थी अपनी economy से इस पूरे time period के दोरान उतनी बड़ी jump हमारी economy हमारी economy सबसे बड़ी problem ये है तो बस आपको यही समझना चाहिए कि inclusive growth होनी चाहिए सिर्फ एक sector की growth ना हो सारे sectors की growth हो सिर्फ अमीर अमीर ना होते जाए distributive growth हो इसको कहा जाता है distributive growth लोगों के साथ lower level पे बटी हो caste based discrimination ना हो schedule caste, schedule tribe अरे महिलाओं तक को females तक को benefit मिले इसके लिए सरकार ने stand up India startup India scheme शुरू करी है आप अगर अपना startup शुरू करना चाहते हो 10 लाग से 1 करोड रुपे चाहते हो loan के तौर पे लेना तो सरकार stand up India scheme के तहत कहती है कि हर bank की हर branch को कम से कम एक schedule caste person को एक schedule tribe person को एक female को तो loan देना ही देना है 10 लाग से 1 करोड के बीच में नए business को शुरू करने के लिए investment करनी है उनके business में और से पैसा ही नहीं देना मदद भी करनी है उनके business को grow करने के लिए इससे देश तरक्षी के रास्ते पर जा सकता है जो vulnerable sections है जो पीछे रह गए है उनको भी आगे लाया जा सकता है इसी reason की वरियसे government या initiative लेकर आई है यह आपको किसी book में नहीं लिखा मिलेगा यह मेरे 5-6 साल का जो तर्जुर्बा है economics पढ़ाने का उसको मैं साथ-साथ interconnect करके आपको पढ़ाता हूँ आशा करता हूँ आपको इस बात समझ आ रही है और मैं आपको एक बहुत serious note पर guidance देना चाता हूँ आप अगर UPSC की तयारी कर रहे हो ना तो प्लीज हलके में मत करना आपको proper guidance, proper support चाहिए 300 दिन का time बचा है 300 days का time in the next prelims exam उसके बाद means भी होगा आपको optional भी prepare करना है ethics भी prepare करना है ऐसे भी prepare करना है तो इसके लिए guidance लेने में कोई खामी नहीं है कोई बुराई नहीं है मदद लेकर आप sure shot first attempt में clear करना सुनिश्टित कर सकते हो studyiq.com की website पर आप जाएंगे या app खोलेंगे तो UPC live batch आपको दिखेगा 2024 या 2025 के batch is available है 2024 में exam दे रहे हो या 25 में exam दे रहे हो 24 के लिए अब तो 9 months के आसपास time रह गया है तो it's high time that you start preparing properly आप क्या गर रहे हो problem क्या है आप कुछ भी पढ़ ले रहे हो आपके proper resource नहीं है guidance नहीं है mark दर्शन नहीं है जिस वर्य से सही तरीके से तयारी होनी पारी है subjects अभी तक complete हुए नहीं है जबकि अब तक आपको काफी सारे subjects cover कर लेने चाहिए थे इसके लिए 2024 का जो bilingual pure English and pure Hindi batch है ये तीन अलग-अलग batches में एक batch में आप admission लेके अपनी proper तयारी कर सकते हो मैं economics पढ़ाऊंगा इन batches में आपको क्या करना है आपको studyiq.com पर जाना है पहले तो आप यहाँ पर view PDF पर क्लिक करें आपको क्या-क्या benefit मिल रहे हैं और देखिए कितने toppers हमारे इस batch से हमारे-हमारे अलग-अलग courses से निकले हैं study IQ ने last year 76 selection दिये है 11th August से सुबह 8 बजे पाड़न मी class शुरू हो रही है सुबह 8 बजे भी होती है शाम 6 बजे भी होती है आप सुबह 8 बजे वाले batch में भी admission ले सकते हो आपको एक साल तक मतलब अभी August से लेकर अगले April तक पूरा Prelims और Mains की preparation करा जाएगी Prelims और Mains की test series दी जाएगी Prelims और Mains का crash course भी provide किया जाएगा जो लोग Prelims clear कर लेंगे उन्हें Mains residential program भी दिया जाएगा और interview की guidance भी हम ही तैयारी करवा रहे हैं हर subject की books, study IQ अपनी books आपको send करेगा live classes मिलेंगी, उनकी recordings भी मिलेंगी Prelims और Mains की test series के साथ books के साथ और crash course के साथ हर हफते आपके test हुआ करेंगे आपको मैं personally guide करूँगा सिर्फ economics में नहीं हर area में क्योंकि मैं खुद interview state से गुजरा हूँ कुछ चंद number की वज़े से selection नहीं हो पाया चलिए कोई बात नहीं वो सभाग ये नहीं मिलता कि आपको मैं पढ़ा पाता अगर मैं select हो जाता तो but nonetheless I was always I wanted to appear in Indian foreign services इसके लिए मैंने UPAC civil service exam लिखा था और वो सपना पूरा नहीं हो पाया कोई बात नहीं आपको पढ़ाएंगे उस से ही अपने आपको prove कर लेंगे that I have also some talent not just that हमने हर साल regularly selection दी है बच्चों के आप भी unlimited बच्चों की list में हो सकते हो hard work, consistency and मेहनत करते रहना है आपको हमारे साथ तभी ये possible होगा चलें आगे बढ़ें अब हम business cycle पूरी समझ चुके हैं, अब recovery समझ रहे हैं, recovery किस प्रकार होती है, economic recovery किस प्रकार है एक होती है, V-shape recovery जो Indian economy ने अभी फिलाल lockdown के बाद जेली है देखो क्या होता है, V-shape recovery को बहुत असानी भाशा में मैं समझा देता हूँ एक economy normally grow कर रही थी, ये इस तरीके से normally growth के रास्ते पर जा रही अब economy जो grow कर रही थी लेट से 7%, 8% से वो आ गई 2%, 3% पर और ये मैं quarterly बात कर रहा हूँ हर 3-3 महिने का डेटा बता रहा हूँ अब धीरे-धीरे lockdown खुला, धीरे-धीरे businesses वापस रस्ते पर आये, सरकार ने 8 minute पर package शुरू किया राशन फ्री में देना शुरू किया सुनिधी स्कीम शुरू करी सस्ते bank loan देने शुरू करे RBI ने अपने monetary policy के माध्यम से economy को growth के रास्ते पर डालना शुरू किया, और वापस देखो economy आ रही है तरक्की के रास्ते पर और कितनी तरक्की पर, जितनी normally grow करती थी 7-8% at least उतनी growth वापस उसे मिल सके और यहां से वो आगे की growth की trajectory देखेगा, तो इसे V-shape recovery कहते कि अचानक से गिरी फिर वापस जब वो condition जो problem जिस वज़े से economy growth कम हुई थी, वो खतम हुई problem या धीरे धीरे government ने reforms लेने शुरू करे तो वापस growth हासिल हो गई, मतलब it was just a temporary depression और a temporary recession और economy उसको successfully बाहर ला सकी, ऐसी economic recovery को कहा जाता है V-shape recovery, जैसे अभी आपको देखने मिला, recession का मतलब मैं बार-बार बता रहा हूँ क्योंकि question बन सकता है, it is a very mild form of depression, अब आप मुझसे सवाल पूछो, कि सर कौन सा जादा खतरनाक होता है, recession slowdown या depression देखो, recession slowdown सबसे पहला, सबसे mild form है, फिर recession और फिर depression, slowdown मतलब जैसे 7%, 8% पर ग्रूप करते थे 6-5% पर आगए, recession मतलब लगातार 6 महीने तक ऐसा चलता रहा है, और depression मतलब कि अब ग्रोथ के रास्ते दिखी ने रहे हैं, अब economy negative growth में आ गई, economy में unemployment भी बढ़ गया, मेंगाई भी बढ़ गई, problems बढ़ती जा रही है, industries में problem बढ़ती जा रही है, growth नहीं हो रही है, job जा रही है, ये बात याद रखेगा, तो recession अगर लंबे समय तक बनी रहे, तो वो depression बन जाती है, उस time पर depression पैदा हो जाता है, ये बात याद रखेगा, और ऐसा ही एक और term है, double dip recession, double dip recession, माफ किरेगा, एक और ऐसा ही term होता है, double dip recession क्या होता है double dip recession में नाम समझ पारे होगे double dip दो बार कुछ गिर रहा है कि economy growth चल रहा था फिर dip आया फिर वापस हमने सुधार किया फिर dip आया फिर सुधार किया economy दो बार negatively grow करी है ये US के अंदर US और Europe के अंदर आपको देखने मिला है कि GDP grow कर रही थी ठीक था क्रेट से अचानक से dip आ गया जैसे अमेरिका में 2008 की crisis के बाद देखने मिला फिर वापस normalcy पर आये फिर ये covid lockdown आ गया तो double dip recession मतलब दो बार back to back recession थोड़ा सा short term में recovery आपको देखने मिली recovery happened in short period पर वो recovery sustain नहीं कर पाए पर वो recovery टिक नहीं पाई और developed economies के साथ खास तौर पर ऐसा हो रहा है क्योंकि वो growth कर नहीं पा रहे हैं उनके पास growth करने के लिए जादा कुछ बचा नहीं है तो पहले slowdown शुरू होता है उसके बाद economy recession में चली आती है चीजों की demand कम हो जाती है goods and services की लोगों की jobs जाती है US में इस time पर नौकरियां जा रही है बड़े-बड़े IT professionals की Google Microsoft Amazon बड़ी-बड़ी companyों से jobs जा रही है पे cut काटे जा रहे है लोग की salary कम की जा रही है तो यह double dip होता है और in fact यह worst भी बन सकता है triple dip भी बन सकता है double dip क्या यह अगर फिर से तीसरी बार economy recession में चली जाए तो यह triple dip recession का रूप भी ले सकता है triple dip recession जो बहुत जादा dangerous होता है किसी भी country की growth के लिए एक worst case scenario पैदा कर देता है where the economy moves into a deeper and longer recession recovery कर पाना और मुश्किल हो जाता है ठीक है इसा आपको देखने मिलेगा US के अंदर अमेरिका के अंदर फिलाल हमें देखने मिल रहे क्योंकि business cycle और basic fluctuations तो होते रहती है जिस वैसे economy में उत्पादन factories में production कम हो जाता है जितना normal जितना balance level पे होना चाहिए उतना नहीं रहता economic instability और uncertainty देखनी मिलती है अब जरूरी नहीं है uncertainty के पीछे अब हर logic को ढूम सको मैंने शुरुआत में जब lecture शुरू करे थे economics के बताये था economics एक decimal science है जरूरी नहीं हर गिरावट का solution और हर गिरावट का आपको reason मिल सके कई बार logical expectations की वज़े से economic growth होती है कई बार illogical hype हो जाते हैं तयार हो जाते हैं कि जादा सजादा economy में invest करेंगे तो मैं यही तो बता रहा हूं कि economy में कुछ पक्का नहीं है पर एक चीज़ जरूर है innovation हमेशा चाहिए रहता है economy growth को बढ़ावा देने के लिए लगातार innovation नई नई technology आती रहे तो economy ग्रो करती रहती है but artificial intelligence machine learning जैसी technologies की वज़े से innovations की वज़े से chat GPT जैसी technologies की वज़े से आज नोगों की नौकरियां खत्रे में है आज technology की वज़े से आपको recession देखने मिल रहा है technology से जनित technology से create हुआ recession देखने मिल रहा है BR अंबेटगर जी इंडिया के अंदर industries को बढ़ावा देना चाहते थे गांधी जी चाहते थे कि cottage industries छोटे उद्ध्योग कुटी रुद्ध्योग one person businesses चले उसका reason यह था गांधी जी यह जानते थे कि अगर machines आ गई तो machines इंसान को replace कर देगी और इंसान का लालच इतना है कि वो थोड़े से भी profit को लेने के चक्कर में machines को replace कर देगा इंसानों से क्योंकि machine बिमार नहीं पड़ेगी machine को बुखार नहीं होगा regularly 365 दिन आपके लिए काम करेगी 365 दिन आपके लिए काम करेगी तब ही आपको आजकल देखने मिल रहा है कि जादा से जादा दुनिया के अंदर ऐसी situation आ गई है कि human beings को technology replace कर रही है our jobs are being replaced by technology और इस वज़े से भी recession पैदा हो रहा है इस वज़े से भी recession दुनिया में आपको देखने मिल रहा है इसी लिए मैं आपको मुद्दे की बात जो बताना चाहरा था वो यही है कि double dip और triple dip recession भी आज के time में possibility है बलकि economy में जो भी challenges आ रहे हैं वो किसी ना किसी political, environmental, social problem की वज़े से हैं और economy और society का एक बहुत गहरा रिष्टा है इन फैक्ट कई सारे देश जहां पर disaster आते हैं आपदा है आती है भूकम, tsunami, volcanism वो कंट्रीज डीप रेसेशन में चले जाते हैं कुछ समय के लिए वो कंट्रीज बिलकुल growth के रास्ते पर नहीं आ पाते हैं तो एक रीजन disaster भी बनता है एक रीजन political environment causes भी बनते हैं जैसे Finland, Norway, Sweden कह रहा है कि कोईले का इस्तमाल कम करेंगे renewable energy का इस्तमाल जादा करेंगे तो जो coal companies, जो petrol, diesel की companies हैं उन companies के shares में उस sector के अंदर recession आ रहा है but boom आ रहा है renewable energy के sector में तो एक तरफ उतार, एक तरफ चड़ाव economy में एक बहुत normal चीज है government को anti-inflationary practices या policies फॉलो करनी चाहिए ताकि महंगाई को control कर सके और investors को economy में पैसा लगाने के लिए विश्वास हो आपको पता है जब COVID शुरू हुआ था लोगों ने economy से पैसा withdraw करना शुरू किया मैंने खुद अपने shares बेच दिये थे उससे इंपर क्यों? उसका reason था कि डर था, क्या पता आप क्या होगा कितने साल ये महामारी रहे कितने साल ये बिमारी रहे आखों के सामने लोगों को death होते हुए जब आप देखते हैं तो ऐसी mental problems create होती है जहाँ पर हम mentally ये सोचते है कि अब growth शायद ना हो पाए बट मैं एक बात बता दो अर्थ व्यवस्ता हमेशा अगर गिरती है तो उठती भी है if there is a recession or a depression there is always a boom coming in future अपनी जिन्दगी में भी अपनी life में भी आपको यही सोचना है कि आज अगर मैं नीचे हूँ आज अगर मैं गिर गया हूँ आज अगर मैं उठ नहीं पा रहा हूँ तो रोज उठूँगा जरूर उठूँगा रोज कोशिश करूँगा प्रयास करूँगा ठीक है ना ताकि आगे बढ़ सकूँ अब जादा मैं मोटिवेट नहीं करूँगा वरना आप लोग मुझे बोलोगे संदीप महिश्वरी क्लास ले रहे हैं आज मैं वसु कटा रहा ही हूँ संदीप महिश्वरी नहीं हो तो आपको V-shape economic recovery देखने मिली तो this indicates that after suffering a sharp economic decline the economy quickly and strongly recovers managing to achieve the previous peak जितनी तरक्की पहले हो रही थी उतनी situation वापस आप gather कर सके अब V-shape recovery is the best as it indicates that the downfall was temporary कि अगर गिरावट होई थी तो क्या हुआ वो तो temporary था ना थोड़ी गिरावत तो जिंदगी में हर इंसान को जेलनी चाहिए अब आप पूछेंगे इसको inflation को control कैसे करें बेटा मैं आगे monetary और fiscal policy पढ़ाऊंगा वो solutions होते हैं इसके वो आने वाले chapters में हम cover करेंगे तो उनमें आपको इसका solution मिल जाएगा उसके लिए regular classes देखनी पढ़ेंगे ना बेटा तो इंडिया economic survey के इसाब से V-shape recovery हासिल किया और से V-shape ही नहीं हमने K-shape recovery भी हासिल करी है सरकार का कहना है कि economy ने K-shape recovery भी देखी है K-shape recovery का मतलब है कि दो तरीके से दो direction में recovery हो रही है कुछ sectors recover कर रहे हैं और उपर की ओर जा रहे हैं देखो K बनाया मैंने एक बार थोड़ा बड़ा बनाता हूँ आपके लिए यह देखो मैंने K बनाया K का मतलब है कि यह ऊपर की ओर जा रहे हैं यह growth face show कर रहे हैं और यह नीचे की ओर जा रहे हैं यह recession यह dull face show कर रहे हैं तो कुछ sector ऊपर की ओर grow कर रहे हैं कुछ sector उस recession से इतना जादा effect हो गए या economy में ऐसे turn around हो रहे हैं कि उनकी recovery का कोई रास्ता ही नहीं है उनकी recovery का कोई तरीका ही नहीं है यह है केशेव recovery in which the performance of different part of economy diverges like your arm मेरा हाथ जुड़ा हुआ है मेरा हाथ ऐसे अलग-अलग direction में भी जा सकता है देखो दिख रहे हैं ऐसे economy growth अलग-अलग direction में जा सकती है यह बात आपको याद रखनी होगी ठीक है ना this is the reason k-shape recovery के बारे में मैं बता रहा हूँ इंडिया ने कुछ sectors के अंदर k-shape recovery का भी सामना किया ऐसा हमारी economic survey ने ऐसा industry experts के द्वारा कहा जा रहा है क्योंकि जो economic recovery होती है वो अलग-अलग type की होती है u-shape, v-shape, w-shape, k-shape अब ABCD नहीं पढ़ा रहा हूँ मैं आपको यह different type of economic recoveries बता रहा हूँ कि कल जाके आप बोलो sir ABCD पूरा ही पढ़ा दो na nothing like that I am just talking about the different forms or different type of recovery जिसमें मैंने अभी आपको k-shape recovery बताया है कि k-shape recovery किस तरीके से होती है इसकी photo भी देख लो इसका example है large companies and public sector enterprise जो सरकारी कंपनी और बड़ी-बड़ी कंपनिया है अडानी, अमबानी दी जैसे उनके पास पैसा बहुत है, capital बहुत है तो तेजी से recovery कर लेंगे उनको recover करने में ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी प्रॉब्लम होगी छोटे industries को, छोटे businessmen को जो तरक्की करना तो चाते हैं बड़ तरक्की कर नहीं पाएंगे उनके पास उतना पैसा नहीं है until unless government उन्हें incentivize करे government उनको help करे, approach करे तब तक वो recovery के रास्ते पर नहीं जा पाएंगे इसलिए केशेप recovery में जो technology company है जो software company है, जो retail company है वो तो तरक्की कर गई, Amazon, Flipkart ये तो थोड़ा-थोड़ा growth देख गई बट बाकी sector, lockdown के बाद सबसे ज़्यादा impact किस पर आया होगा सोचो travel industry पर, hotels पर hospitality पर, लोग डरे हुए थे बाहर नहीं जाना चाते थे, mask पहन के बाहर जाना पड़ता था, demand उतनी थी नहीं, food items बाहर से मगा नहीं पारे थे, क्योंकि सरकार ने बाहर जाना ही बंद कर दिया था तो इस वज़े से growth रुख गई तरक्की रुख गई, travel हो गया entertainment sector, theater बंद पड़े थे जी, movies नहीं release हो पारी थे, इन में सबसे आदा negative growth देखने में लिए तो ये तो नीचे की और जा रहे थे और बाकी sector IT, जी घर बैठे हो digital technology तो हर जगे है software हर जगे चाहिए, तो सब को use करना है तो वो उपर जा रहा था, वो तरक्की कर रहा था तो ये है आपका K-shape recovery जहां पर छोटी industries, medium side industries शुरू करी, ताकि ये भी recover कर सके और ये भी देश की अर्थरस्था में contribute कर सके अब आपको समझ आ गया K-shape recovery अब है U-shape recovery U-shape recovery is one where there is prolonged stagnation क्या होता economy गिरती है और लंबे समय तक गिरती जाती है वापस फिर उठती है, ये देखो क्या हुआ यहाँ पर एक sharp decline नहीं था अचानक से गिरी नहीं है दीरे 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 गिरती गई, stagnate होती गई, ठहराव रहा हमारी अर्थरस्था के अंदर और उस ठहराव के बाद gradually ये अब आपस अपनी normal position पर आई है आगे चले, L-shape recovery, ये कौन सी recovery होती है L-shape recovery सबसे बुरी situation है जहाँ पर economy गिरती है economy यहाँ पर अचानक से गिरेगी ऐसे ठीक है, पर जिस speed से grow हो रही थी वो speed वापस हासिल नहीं कर पाएगी technically तो उसको speed से grow करना चाहिए था, right जो मैंने dotted line बनाई है technically speed से, पर गिरावट आई और अब वो growth हासिल नहीं हो पाएगी ऐसा होता है, कई बार technological progress नहीं हो पाता कुछ देशों के अंदर और नई technology जब नए देश अपना नहीं पाते, हासिल नहीं कर पाते तो उनकी growth एक limit से ज़ादा बढ़ नहीं पाती अचानक से गिरती है और अचानक से गिरने के बाद कभी भी recovery के रास्ते पे नहीं जा सकती, अचानक से वापस grow कर नहीं सकती because that becomes a new normal that becomes a new normal आम तोर पे disasters के बाद होता है जैसे नेपाल की अर्थ वस्ता मैं देखने मिला आपको नेपाल में जब भूकम पाए था उससे इतना डैमेज हुआ है उनकी GDP पे कि उनको कई साल लगेंगे recover करने के लिए बहुत लंबे समय के बादी वो अपनी situation, normal situation पे वापस आ पाएंगे Is that clear to you all? तो यह है आपका L shape recovery आगे देखो W shape recovery है, जिसको double dip recession में बता रहा था कि गिरा, फिर recover थोड़ी बहुत होई फिर गिर गई, यह triple dip भी बन सकती है यह triple dip recovery के रास्ते पे भी दा सकती है अगर triple dip recession आता है तो एक होता है Z shape recovery कि normally यह एक progression होना चाहिए तरक्की का, बट यहाँ पे अचानक से कुछ हो और economy गिर गई वापस normal situation पे आई, ग्रोथ हासिल करी जितनी ग्रोथ हासिल करी थी वो वापस जो previous normal situation थी उस पे ही चली गई, मतलब 6% पे economy ग्रोथ कर रही थी अचानक से कुछ problem होई और economy 2% की growth पे आ गई पर वापस growth के रास्ते पे ले गए और इस बारी 9% की growth हासिल करी बट अब देखो back to square 1 वापस 6% पे आ गई है जितने पे normal growth हो रही थी यह है Z shape recovery जहाँ पे economy में crisis आई, एक issue आया जिसको मैं 1 से signify कर रहा हूँ उससे recover करने के लिए बहुत तेदी से GDP ने jump ली जिसको मैं 2 से signify कर रहा हूँ और उसके बाद वापस एक normal trend शुरू हुआ जहां से economy recession के द्वारा वापस जितनी growth पहले 6% की हासिल कर रही थी उतने की ही हासिल कर रही है 6 से 7% हो गया 7.5% हो गया बट जो exceptional growth देखी थी recovery के बाद वो खो देती है economy वो potential वो शमता खो देती है economy ऐसा भी दुनिया की कुछ-कुछ अर्थ्विवस्थाओं में होता है ये बात याद रखनी है आगे चले K-shape करा दिया सूश shaped सूश मतलब अचानक से कुछ गिर जाना इसे सूश कहते है जैसे गड़े में कई बार पैर गिर जाता है आपका तो आप कहते है Oh my leg सूश into that pit सूश का मतलब यही होता है सूश आकृती वाली ऐसे अचानक से गिर जाना ये देखो अचानक से गिरी फिर वापस recover कर गई अचानक से गिरी फिर वापस recover कर गई इसे हम कहेंगे सूश शेप economy Now this indicates that economy is taking its own time to get back to the pre-crisis trajectory क्या हुआ एकॉनमी ऐसे ग्रो हो रही थी normally ये pattern था अचानक से एकॉनमी गिरी और अब उसे काफी time लग रहा है वापस recovery के रास्ते पे जाने के लिए एक साल, दो साल, तीन साल गिरावट अचानक से आई थी recovery में time लगा क्या बोला मैंने drop अचानक से आय था और recovery में time लगा drop अचानक से आय था और recovery में time लगा बस ये है मुद्दे की बात अगला है J shape recovery J, J curve बनता है ऐसा J किसी भी organization की growth को significant growth को show करता है जैसे इस तरीके से economy grow हो रही थी और अचानक से ये देखो, रात और रात lottery लग गई, ये unrealistic है, ये utopian है, ये सपनों में ही पूरा हो सकता है वास्तविक्ता में ऐसा होता नहीं है पर मैं बता रहूं कभी कबार कुछ economies ऐसे भी grow कर सकती है, कब, जब उनको अचानक से कोई resource मिला जैसे अचानक से तेल के भंडार मिल गए कोईले के भंडार मिल गए, लिथियम मिल गया, कोई gold मिल गया तब जाकर ऐसी चीज हो सकते है utopia मतलब सपनों में जो चीज होती है unrealistic चीज है कि देखो, normal ऐसे growth चलती थी और अचानक से J-shape कर्व बड़ी-बड़ी startups ऐसी J-shape कर्व देखती है, कुछ countries के अंदर J-shape में, देखो न, क्या हुआ slowly it was growing and suddenly it increased suddenly it jumped normal growth से भी extraordinary jump आपको देखने मिला recession भी हो सकता, इस प्रकार की अचानक से ऐसे grow हो रही थी और अचानक से गिर गई economy ठीक है न, तो इसको positively भी देख सकते हो negative भी देख सकते हो, बस यह मुद्दे की बात है कि ऐसा unrealistic है इतना अचानक से कहीं कुछ नहीं होता दुनिया में आगे है, last है हमारा inverted square root shape recovery inverted square root अब square root को जब आब mathematically glass में plot करते हो, तो कुछ इस तरीके से दिखता है इसलिए इसको inverted square root कहते है और यह inverted है, नीचे की और जा रहा है इस case में, there could be rebound from the bottom recession, but the growth slows and settles to a step down, कि देखो growth ऐसे चल रही थी, अचानक से negative growth हो गई, अब दीरे-दीरे recover करना शुरू किया, पर वो recovery बहुत slow है, बहुत धीरे है, ऐसे recovery हो सकती थी, जैसे Indian economy भी अगर lockdown के बाद, हमारे देश में कुछ extraordinary reforms आते, example ले रहा हूँ, hypothetical बात करूँ, ज़रूरी नहीं है, ऐसा होता, कि देखो, यह recession आया, उसके बाद, ऐसे दीरे-दीरे growth के रास्ते पर जा रही है हमारे पास option था ऐसे example के तौर पर ले रहा हूँ, कोई ऐसा example है नहीं मेरे पास देने के लिए हम अगर A अगर A नाम के reforms करते, तो हम अचानक से recover कर जाते बट हमने B नाम के reforms करे, जिस वैसे slowly time लगा है recovery के लिए, मतलब अगर July 2020 में recovery हो जाती तो recovery जाकर हो रही है 2023 में, 2023 तक हो रही है तो आपने जो option छोड़ दिया ये वाला option ये दर्शार है inverted square root recovery shape और आपको उसके बाद फिर और time लगा, आपको जाधा time लगा, जिस वैसे economy जो growth कर सकती थी वो कर नहीं पाई मैं अगर किसी देश का ऐसे example दो तो Pakistan है, Pakistan बिना IMF की help के भी अपने देश में कुछ reforms लाकर जैसे Manmohan Singh जी ने, इंडिया में जब वो finance minister थे, 1991 में reforms दिये थे वैसे अगर reforms पाकिस्तान लेकर आती तो उनकी economy आज recover कर चुकी होती, बट उन्होंने अपने आपको सुधारा नहीं, आज भी आतंगवाद को बढ़ावा दे रहे हैं, टेरर financing कर रहे हैं, खुद आतंगवाद से परिशान है इंडिया में जासूस भेशते हैं तो आप समझ रहे हैं कि उन्होंने वो रास्ता अपनाया नहीं, इसी लिए वो rebound नहीं कर पाए, तरक्की नहीं कर पाए, इसलिए उन्हें time लगेगा अपनी economy को वापस पट्री पे डालने के लिए, और time के साथ-साथ दूसरे देशों का पैसा लगेगा चाहे चाइना का, चाहे साओधी अरेबिया का, चाहे अलग-अलग countries का, कल मैंने question दिया था V-shape recovery के बारे में, आज मुझे पूरी उमीद है आप इस पे answer लिख पाएंगे, इसका answer लिखकर जरूर में साथ टेलिग्राम पे share करिएगा, वसू अभी सिर्फ एक दो बच्चों ने share किया है, मतलब है कि भारत के अंदर, इंडिया के अंदर, जितनी भी banking activities होती है, वो RBI के देख रेक में, RBI की नजर में होती है RBI कोशिश करता है, कि इंडिया के अंदर, banking activities को supervise कर सके, regulate कर सके, अब RBI बना कब था, RBI बना था 1934 में, और काम इसने अपना शुरू किया 1935 से, 1934 में ये बना था, थोड़ा history अगर हम trace करें RBI की, तो RBI में सबसे पहले, हिल्टन यंग कमिशन बनाए गया था, RBI को बनाने के लिए 1926 में अच्छा, आप आश्चर चकित हो जाओगे, surprise हो जाओगे जानकर, कि इस हिल्टन यंग कमिशन, ये एक शक्स का नाम है, एक बिटिश शक्स है, जिसको रॉयल कमिशन कहा जाता था, इसमें डॉक्टर बी आर अमबेड कर जी ने भी अपनी recommendations दी थी, सिफारिशें दी थी और बोला था, कि इंडिया में एक banking authority, monetary authority होनी चाहिए, जो की regulate करेगी आपके banking sector को, पट ये 1926 का हिल्टन यंग कमिशन बना, इसके तुरंत बाद नहीं बनाए गया RBI, बलकि आठ साल लगे 1934-35 में जाके RBI का गठन किया गया, RBI शुरुआत में एक private body के तौर पे बनाए गया था, एक private संस्था के तौर पे बनाए गया था, government body नहीं थी शुरुआत में, और अभी आपको इसका मुंबई में headquarter देखने मिलता है, तब इसका headquarter मुंबई में भी नहीं था, क्यालकटा में था, वो तो 1937 के बाद इसका headquarter मुंबई में move किया था, RBI शुरुआत में private organization थी, पर जब इंडिया आजाद हो जाती है, 1947 के बाद, 1949 में हमें मैसूस हुआ, हमें जरूरत फील होई कि हमें अपने देश के अंदर एक government owned, एक government regulated reserve bank चाहिए, जैसे बाकी देशों में होता है, जैसे अमेरिका में या बाकी countries में है, अब आप पूछेंगे सर ये central bank, reserve bank होता क्या है, अब जैसे अमेरिका के अंदर federal bank है, अमेरिका के अंदर जो federal reserve है, central bank है वहाँ का, वो सारे banking sector को regulate करता है, मतलब उनके काम को देखता है, अब इंडिया में, banking sector को आप दो parts में बाठ सकते हो, एक तो जो है, जो RBI के दोरा regulated है, और एक जो है, वो RBI के दोरा unregulated है, जो RBI के दोरा regulated है, ये मैं RBI लिख रहा हूँ, RBI की शक्तियों के नीचे दो type के bank है, एक है scheduled banks या scheduled commercial banks और एक है non scheduled banks, schedule का मतलब समझते हो, कोई भी book होती है न, book के अंदर last के जो pages होते हैं, last के जो पन्ने होते हैं, उस book का appendix कहते हैं, ऐसे ही कोई भी कानून होता है, कानून के last के जो pages होते हैं, last के जो पन्ने होते हैं, उन्हें schedule कहते हैं, in any law, कोई कानून के अंदर भी last के जो additional areas होते हैं, जिसमें काफी सारी important चीज़ें लिखी जाती है, उन्हें schedule कहा जाता है, तो RBI के second schedule के अंदर, उन bank को का नाम आता है, जिन पर RBI करता है, जो RBI के terms and conditions को मानते हैं, और terms and conditions को मानने की वैजे से RBI उनका देख रेख करता है, ऐसे bank को schedule bank कहा जाता है, मतलब RBI ने कहा इतना capital आपको रखना है, तो वो RBI के regulations मान रहे हैं और उतना capital रखते हैं, capital रखने का मतलब, आप कोई भी bank खोलना चाहते हो, bank के पास अपना पैसा होना चाहिए, तभी banking activity शुरू कर सकते हो, otherwise RBI से आपको permission नहीं मिलती, RBI अभी फिलाल 500 करोड रुपीस का condition मना के बैठा है कि आगर इंडिया में bank खोलना है, 500 करोड रुपे चाहिए आपको bank खोलने के लिए, bank को चलाने के लिए, RBI तब जाकर bank open करने की permission या bank open करने के लिए license देता है, तो एक काम यह हुआ RBI का, कि इंडिया में banks को open करने का license Reserve Bank of इंडिया के द्वारा दिया जाता है, RBI को अपनी power, RBI Act 1934 के तहट मिलती है, जिसका second schedule, scheduled banks की list को देता है, जिसमें मैंने बोला कि अगर आपके bank का capital 500 करोड रुपे से जादा का है, तो आपका schedule bank माना जाएगा और RBI उसे regulate करेगा, जरूरत पढ़ने पर, RBI is the lender of last resort, मैंने बहुत बड़ा एक लंबा statement बोला है, lender, lender मतलब जो पैसा देता है उधार पे, of last resort, last resort मतलब जब कोई काम नहीं आता, तो RBI तब काम आता है जब कोई काम नहीं आता, एक bank की financial position कमजोर हो रही है, bank के डूबने के हालात है, customer का पढ़ा हुआ पैसा, risk पहे, stake पहे, तब जाकर RBI आता है कि हम आपको protect करेंगे, हम आपको help करेंगे, banks क्या होते हैं, banks are type of a middleman, सबजी मंडी में हैं, अगर आप सबजी लेने जाते हो, तो वहाँ पे आपको दो टाइप के लोग मिलते हैं, एक जो सबजी खरीदने आए है, the buyers, एक जो सबजी बेचने आए है, the sellers, इसी तरीके से financial market में जो banks होते हैं, वो दो लोगों को जोड़ता है, एक जो पैसा deposit करने आए है, जिनके पास extra पैसा या excess पैसा पड़ा है, एक जो पैसा खर्चने आए है, जिनके पास पैसे की जरूरत है, जिनको deficit है, पैसे की कमी है, तो banks दो लोगों को connect कर रहा है, एक उन लोगों को जिनके पास extra पैसा पड़ा है, वो deposit करेंगे, bank के पास जो पैसा deposit में आएगा, bank guarantee देगा कि हम आपको 5%, 6%, जो भी है, साल का interest चुकाएंगे, और अगर bank loan देता है, आपको उसी पैसे को घुमा कर, आपको loan देता है, तो bank आ अपसे guarantee लेता है, कि आप हर महीने की 8-9% EMI दोगे, bank हमेशा loan जादा rate of interest पे देता है, deposits के मुकाबले, जैसे loan दिया हुआ है 9% पे, पैसा deposit किया था 5% पे, यह जो बीच का 4% है, यह bank का margin एक bank के light bill, phone bill, staff salary, जैसे अलग-अलग खर्चे यहां से निकल सकते हैं, आजकल तो internet क का खर्चा भी है, branch का rent हो गया, कितने सारे खर्चे होते हैं, तो वो इस commission से निकालता है, यह bank का spread कहा जाता है, spread मतलब कितना commission, कितना बीच में आपको percentage मिल रहा है, coming back to the topic, RBI Act 1934, protect करता है अलग-अलग banks को, इंडिया में अगर आप banking system देखते हैं, तो इंडिया में सबसे उपर RBI के control में जो banks आते हैं, यह दो तरीके के हैं, एक है आपका schedule bank, जिसके बारे में बता रहा था RBI के second schedule में आते हैं, और एक है non-scheduled banks, non-scheduled banks, RBI के terms and conditions, rules and regulations को fulfill नहीं करते हैं, authorized capital, जो RBI नहीं करते हैं, कितना पैसा आप रखो अपने पास capital में, पूंजी के तोर पे, यह वो पैसा नहीं रखते हैं, एक बहुत बड़ी problem ही है, basically RBI के rules को they do not accept, schedule banks RBI के rules मानते हैं, अब यह भी दो तरीके के हैं, एक हो गए आपके commercial bank, commercial bank मतलब जो commercial purpose के लिए loan देते हैं, आपको business करना है, loan चाहिए, इन bank से ले सकते हो, आपको अपना पैसा जमा कराना इन bank से दे सकते हो, दूसरे type के हो गए cooperative bank, cooperative bank और commercial bank में फर्क है, कि cooperative bank में owner जो depositor है, वो खुद owner ही होते हैं, कि हम 100 लोग मिलकर एक bank खोल लेते हैं, सब लोग एक एक लाख रुपे जमा करा देते हैं, एक करोड रुपे bank के पास पड़े हैं, अब हम मैंसे जिसको भी पैसे की पर ले लेगा, और बाकी bank से कम interest होगा यहां पर, क्योंकि यहां पर पैसा कमाना मकसद नहीं है, members को help करना मकसद है, जैसे cooperative sector में, अमूल एक बहुत बड़ी company है, आनंद milk union limited, वो क्या करती है, लोगों को बोलती है, कि आप गाय का दूद निकालो, हमें बेचो, हम आपको अ सारस्वत bank हो गया, जैसे कई सारे इंडिया में cooperative banks है, आपको कई सारे cooperative वाईश बैंक हो गया, कई सारे cooperative bank देखने मिलेंगे, जिसमें member खुद अपना पैसा डालते है, हरियाना में एक बड़ा famous है, हरियाना agriculture cooperative bank हर को, cooperative bank में members खुद अपना पैसा डालते है, members depositor भी है, members ही loan लेते हैं और मेंबर्ज ही पैसा जमा कराते हैं यहां पर प्रॉफिट मोटेव नहीं असिस्टेंस मोटेव मदद करना यह पहला मकसद होता है यह बात समझ आ रहे हैं सबको इंपोर्टन्ट बात यह है कि कमर्शलव बैंक में भी कई सारी category होती हैं एक category है आपकी nationalized banks की जो शुरुआत में private होते थे आज राश्ट्रिय करण हो गया है सरकारी बन गए हैं दूसरा हो गया State Bank of India State Bank of India Nationalize Bank नहीं है क्योंकि शुरुआत से ही जब से उसका Nationalization हुआ है तब से वो इंडिया के एक important core bank के तौर पर काम कर रहा है तो मैं उसे Nationalize Bank की लिस्ट में नहीं रख रहा हूं और उसका भी Nationalization हुआ था नैशलाइस बैंक्स की लिस्ट में मैं सिर्फ उन बैंकों को रख रहा हूँ जिनका इंदिरा गांदी जी के टाइम पर 1969 और 1980 में नैशलाइजेशन हुआ था जी हाँ नैशलाइजेशन का मतलब है कि शुरुआत में प्राइविट बैंक थे अब प्राइविट बैंकों को गरीबों की समस्या से क्या फरक पड़ता है एक गरीब आगमी एगरिकल्चर कर रहा है खेती कर रहा है उसे पैसा चाहिए प्राइविट बैंक कहेगा कि हम आपको लोन क् assistance नहीं मिल पाता था और क्योंकि loan और financial assistance नहीं मिल पाता था तो सरकार ने का कोई बात नहीं प्राइवेट बैंक को कोई government owned bank बना दो तब तो वो public welfare के लिए काम करेंगे ना तब तो जनता की भलाई के लिए काम करेंगे ना तब तो जब वो सरकारी हो गए हैं जब उन्हें profit के पीछे नहीं भागना बलकि जनता की भलाई के पीछने भागना है तब तो जनता की भलाई का काम करेंगे इंडिया में 11 फिलाल 11 nationalized banks बचे हैं और एक state bank of इंडिया है remember that third category है जी आपके private banks की अब private में भी दो टाइप के हैं private Indian and private foreign example सुनो इनका private Indian में बड़े famous बड़े popular bank आते हैं जिनका आपने definitely नाम सुनाई है कुछ का तो account भी होगा ICICIC bank HDFC bank इनका नाम सुनाऊगा आपने यह क्या है यह private Indian bank है yes bank का आपने नाम सुनाऊगा these are private Indian banks तो मैंने जो बात समझाई हो यह है कि private Indian banks और private foreign banks foreign banks कौन से हैं इंडिया के अंदर जो private foreign banks है city bank American express city bank standard chartered bank these are foreign banks working in India ऐसे कई सारे foreign banks इंडिया में काम कर रहे हैं यह है हमारे देश का banking system banking network प्लीज यह बात याद रखियेगा scheduled banks and non scheduled banks यह दो टाइप के bank होते हैं जिसमें schedule bank में commercial और cooperative आता है commercial में nationalized SBI private और private में भी Indian और foreign आते हैं क्या यह classification आप सबको याद हो गया है एक और टाइप का bank है उसको मैं आप शॉट में लिख रहा हूं आगे फिर एक प्रदेश से मुरादाबाद से पहला bank शुरू हुआ था प्रथम बैंक प्रथम बैंक एक regional rural bank है क्या हो रहा था कि जादातर बैंक शहरों में बसे हुए थे शहरों की urban needs को fulfill करते थे शहरों में रहने वाले लोगों को loan देते थे पर गाउं के लोगों तक तो banking connectivity पहुँच सके तो बैंकों का ही network बनाया गाउं में सरकार के द्वारा कानून के तहट जिसका नाम था regional rural bank act शेत्रिय ग्रामीन बैंक ताकि गाउं गाउं तक इंडिया में banking infrastructure पहुँचे banks पहुँच सके इसी लिए हमारे देश में regional rural bank का पूरा एक network build किया गया इसको आगे और जादा depth में पढ़ेंगे आने वाले topics में तो इंडिया के अंदर commercial bank इस type के हैं जिसमें private sector bank public sector bank foreign bank और regional rural bank हो गया cooperative bank में अलग-अलग type के आएंगे जिसमें आपका शहरों के अंदर cooperative bank होते हैं urban cooperative bank urban central cooperative bank UCCB भी कहते हैं जिस पर prelims में एक बार सवाल आ चुका है पढ़ेंगे इसको हमाने वाली classes में दूसरा है regional cooperative bank regional cooperative bank जिसमें district level पर state level पर और आपका गाउं के level पर गाउं में primary agriculture credit society होती है PACS इस बार के budget में सरकार ने कहा है कि इनके सारे record को computerize करेंगे उसके उपर होता है district level पर DCCB district central cooperative bank और state level पर फिर state central cooperative bank होता है मतलब पहले state level पर होगा जैसे UP के level पर फिर district के level पर होगा जैसे UP का कोई भी district उठा लो और फिर गाउं के level पर होगा विलेज विलेज के level पर गाउं के level पर होगा बैंक आपस में तीनों connected रहेंगे गाउं में तभी cooperative bank का एक network बनेगा cooperative bank का काम है rural lending गाउं में लोगों को कम पैसा उधार देना जोकि उनकी जरूवत के लिए important है गाउं में खेती के लिए पैसा चाहिए होता है तो हमने कई सारे provisions बना रखें ताकि लोगों के गाउं गाउं तक जाकर loan का और financial assistance का फाइदा दिया जा सके इसके अलावा कुछ development finance bank भी होते हैं जिनको all India development finance institution कहते हैं क्या कहते हैं all India पूरे देश भर में काम करते हैं all India development financial institution जिसमें IFCI international finance corporation of India SIDBI small industries development bank of India export import bank national housing bank और नाबाड national bank for agriculture and rural development जैसी institution है इन सब के बारे में हम पढ़ाई करेंगे आज मैं बस यह बता रहा था कि RBI के power के तहट कौनसी कौनसी institutions आती हैं RBI की बहुत बड़ी जिम्मेदारी है हमारे देश में हमारे देश में economic policies अगर समाली जाती है तो दो institutions के द्वारा समाली जाती है economic policies वो दो कौनसी कौनसी institution है एक है RBI RBI समालता है monetary policy को जो की RBI के शेत्र अधकार में आता है monetary policy को हिंदी में कहा जाता है मौद्रिक नीती और RBI देश की मौद्रिक नीती को समालता है जिसमें क्या होता है money supply कब बढ़ेगा कब घटेगा वो RBI की monetary policy के तहट decide किया जाता है money supply कब बढ़ेगा का मतलब है हमारी economy में money circulation कितना होना चाहिए कितना पैसा लोगों के हाथ में घूमना चाहिए अगर money circulation बहुत ज़्यादा है लोगों का बहुत पैसा circulate हो रहा economy में महिंगाई बहुत ज़्यादा बढ़ सकती है अगर money circulation बहुत कम है economy में पैसा circulate ही नहीं हो रहा तो इस वज़े से economy में recession के हालत आ सकते हैं in any situation in any case Reserve Bank of India RBI monetary policy के माध्यम से इंडिया के अंदर money supply को increase या decrease कर सकता है महंगाई को control में करने के लिए एक limit से ज़्यादा महंगाई ना बढ़े इस चीज को सुनिश्चित करने के लिए to control the inflation in India please remember this इस बात को याद रखेगा अच्छा आगे चलने से पहले आप सबसे एक दर्ख्वास्त है प्लीज इस session को like जरूर करिए और अगला आप आज पहली बार हमारा session देख रहे है please type first in the comment box हमारी previous कई सारी वीडियो हो चुकी है उनकी recordings देख लीचेगा playlist मैं आपको अपने टेलिग्राम पे भी देदूँगा उसका मैंने link बताया हुआ है अब आगे चलो दूसरी type की economic policy जो इंडिया में finance ministry सम्हालती है which is the fiscal policy वो भी आने वाली lectures में पढ़ेंगे उसमें budget और taxation का roll होता है we will be discussing that तो पहला आपका monetary policy मैंने बताया दूसरा आपका fiscal policy मैंने बताया दो type की economic policies हैं इंडिया में जो की हमारे देश के अंदर economy को balance रखने के लिए money circulation को control करने के लिए काम करती है अब सुनो ज़रा ध्यान से RBI इंडिया के monetary policy को control करता है अगर हमारे देश में note छापे जाते है currency print की जाती है तो वो RBI के देख रेक में किया चाता है हमारे देश के अंदर कोई भी money circulation से related point होता है तो वो RBI देखता है RBI को power मिली है RBI के Nationalization Act से 1949 के अंदर दो कानून जो आपको हमेशा याद रखने हैं RBI Act 1934 और Banking Regulation Act 1949 RBI को RBI बनाया 1934 के कानून ने और bank की तरह बैंकों के ऊपर regulation करने की बैंकों के ऊपर ध्यान रखने की power Banking Regulation Act 1949 ने दिया है इसका पुराना नाम होता था Banking Companies Act पर आज इसे Banking Regulation Act कहते हैं prelims में सवाल बन सकता है इस ताइम पर 1949 में RBI Nationalization Act आये था जिसमें RBI ने इंडिया के अंदर एक नई जिम्मेदारी उठाई एक सरकारी बैंक बनके पुब्लिक सेक्टर बॉडी बनके इंडिया के अंदर economic policies को control करने की अब हम समझेंगे what are the functions of RBI RBI क्या करता है RBI regulates the credit and currency system in India आपके पास जो note है आप जो उधार लेते हो ये सब RBI regulate करता है RBI के देखरेक के तहत आता है RBI क्या करता है जनता को विश्वास दिलाता है हमारे देश की करन्सी में आपके पास कोई भी note हो अपनी pocket से निकाली है और देखिया यहां पे लिखा होगा कि RBI governor के sign है और RBI governor ने लिखा है I promise to pay the bearer of this sum of money the amount whatever has been written कि अगर 500 का note है तो वो promise कर रहे हैं कि आपको 500 की value दिलाएंगे अगर 2000 का note है तो promise कर रहे है 2000 की value दिलाएंगे 100 का note है तो 100 की value दिलाएंगे RBI promise कर रहे है कि अगर आपको कोई मना करे कि यह note यूज नहीं कर सकते it is a legal tender legal tender का मतलब है RBI की authority के दोरा accept या approve की गई currency जिसको legally कानूनी तोर पे समान के अदला बदले इस्तमान कर सकते हो या service के अदला बदले इस्तमान कर सकते हो for example मैं एक दुकान पर जाता हूँ मैं कहता हूँ भईया पांच लीटर तेल और पांच लीटर चावल मुझे बेचतो उन्होंने का ठीक है आपका 1000 रुपे का बिल हुआ मैंने का ठीक है भईया आपको 1000 रुपे के मैं bitcoin दे देता हूँ वो मुझे मना कर सकते है कि नहीं नहीं bitcoin मैं नहीं लेता cryptocurrency मैं नहीं लेता मैं कहूँगा अच्छा कोई नहीं मेरे पास ये कपड़े पड़े हैं ये जारा की टी-शिर्ट है ये 1000 रुपे की है ये आप रख लो वो मुझे मना कर देंगे कपड़े का क्या करूँगा मुझे रोकड़ा दो मुझे पैसा दो I just want cash मैं कहूँगा अच्छा भाईया कोई बात नहीं परिशान मतो 1000 रुपे के मैं आपको mango दे जातो मेरा mango का खेत है आप mango रख लो अरे वो कहेगा कि आपको बात समझ नहीं आ रही क्या मुझे currency चाहिए मुझे note चाहिए जिस पर note पे छपा हुआ हो कि इतना पैसा आप मुझे दे रहे हो फिर मैंने उसे एक note निकाल के दिया जिस पर अमिताब बच्चन की छपी होई थी फोटो ऐसे कई सारे आते हैं जिसे चिलर note कहते हैं ठीक है ना अमिताब बच्चन की फोटो चपी होई थी मैंने का ये लो note चाहिए ना अब उन्होंने कहा क्या कर रहे हो भाईया पहले आपने मुझे टी-शिर्ट दी फिर आप कह रहे हो mango ले लो अब आप कह रहे हो ये नकली note ले लो मुझे RBI के दौरा इशू किया गया authorized currency चाहिए 1000 रुपे मेरे पे करो 500-500 के दो note दे कर मेरे को मेरा पैसा दो और रुसुआ करो खतम करो इस बात को मैंने का चलिये ठीक है ये लीजे 1000 रुपे 500-500 के दो note दे दिये आप बच्चन वाली फोटो वाला नोट दिया शारुक खान वाली फोटो वाला नोट दिया उसको भी उन्होंने ठुकरा दिया मैंने उन्हें का ये टी-शेट ले लो पर उन्होंने जैसे 500-500 के दो असली note देखे उन्होंने वो ले लिया क्योंकि वो legal tender currency है legal tender का मतलब हमारे देश में legal currency है legally accepted form of currency है तो बस मुद्दे की बात आपको यही देखने मिलेगा कि आप कभी भी payment करना चाहते हैं तो आप legal form of currency में ही कर सकते हैं otherwise आपको accept नहीं किया जाएगा allow नहीं किया जाएगा payment करने के लिए और उस legal form of currency को legal tender कहा जाता है ऐसी currency जो की RBI के द्वारा issue की गई है RBI की fiduciary power है उसमें fiduciary मतलब विश्वास की शक्ती कि मेरे को विश्वास है कि ये 500 का note लेके मैं दुकान पे जाओंगा तो मेरे को मना नहीं करेंगे accept करेंगे और उस पैसे को देकर मुझे goods and services के साथ exchange कर देंगे कि मैं अगर किसी cabinet बेटूँगा मैं अगर पैसा पे करूँगा तो मुझे उसके बदले में return मिल जाएगा अब एक और बात समझो क्या digital currency लीगल currency होती है legal tender होती है मैं 500 का note दे रहा हूँ वो तो legal tender है पर मैं अगर paytm कर रहा हूँ मैं अगर google पे कर रहा हूँ phone पे कर रहा हूँ तो क्या ये legal tender है देखो आप अगर digitally भी पे कर रहे हो तो बस वही currency को आप digital रूप से transfer कर रहे हो note वही है बस आप उसे digital रूप से transfer कर रहे हो तो इसी लिए वहाँ पर भी legal tender of money को ही move कर रहे हो आप वहाँ पर भी पैसा ही move हो रहे है ये बात मत सोचना कि जो digital currency है वो कुछ अलग चीज है digitally अगर आप 500 रूप से भेज रहे हो तो वही है वो currency जो paper form में आपके पास होती है बस वो digital form है उसका बस form बदल जा रहे है ये बात याद रखिएगा अब मेरी बात ध्यान से समझें अगर आप तो ऐसी currency जो की सरकार के दौरा legally recognized, legally acceptable, legally authorized है जिसमें RBI की backing है उस currency को हम fiat money और legal tender कहते हैं अब आप कहोगे सर एक और भड़ा भारी भरकम शब्द आपने डाल दी हमारे सामने fiat, sir fiat तो गाड़ी आती थी fiat क्या होता है, fiat मतलब government की authority या government के proclamation के द्वारा issue की गई currency RBI basically हाँ पर proclaim कर रहा है कि ये असली form of currency है यही real form of currency है जिसको स्विकार किया जा सकता है तो इसको कहा जाता है fiat currency अब आपको दो टर्म याद रखने है legal tender and fiat currency ये बात याद रखिएगा प्लीज, आगे चलते हैं अब इंडिया में RBI और क्या काम करता है RBI जो बैंकों के अंदर हम जैसी जनता पैसा डाल रही है हमारे depositors के interest को protect करता है, जागो ग्राहक जागो की नीती हमारे दिमाग में डालता है, that protect yourself कोई fraud में मतफस है, कोई आपको call करे तो उसे OTP मत बताएं अपना आधार नमबर ना बताएं अपनी bank details ना share करें इसके लावा cooperative banking और commercial banking का फाइदा लोगों तक ले जाता है मैं अगर इसमें और कुछ points add करना चाहूं, कि RBI की और क्या-क्या power है अपनी तरफ से कुछ और points जोड़ना चाहूं, तो सबसे पहले मैं कहूंगा कि RBI इंडिया की एक monetary authority है monetary authority होने की वज़े से money movement RBI के द्वारा control किया जाता है RBI का ही इकलोता से है RBI का ही इकलोता से है पैसे के movement के उपर तो क्योंकि इंडिया में monetary policy से जुड़ी हुई कई सारी योजना है, कई सारी policies बनानी होती है उनको formulate करना उनको ground level पर implement करना और check करना कि वास्तविक्ता में follow हो रही है नहीं हो रही है ये policy, ये काम है RBI RBI महंगाई control में रखने ही कोशिश करता है देश को growth के रास्ते पर डालने की कोशिश करता है price stability बना है रखने ही कोशिश करता है ताकि बहुत महंगाई अचानक से बढ़ जाए इंडिया में ये सब काम इंडिया में RBI करता है दूसरी बात it is authorized to print currency it is authorized to print currency RBI की कई सारी chest होती है RBI की printing presses होती है और ये currency print करने की power रखता है RBI को authority मिली है RBI को power मिली हुई है तो नई currency print करना नए सिक्के print करना एक रुपे के coins और note को छोड़ कर क्योंकि वो आपका ministry of finance के द्वारा issue किया जाता है बाकी काम RBI करता है नए note छापना नए सिक्के छापना RBI की mints के द्वारा नए सिक्के और RBI की printing press के द्वारा नए note छपते हैं अब क्या करता है पुराने note के साथ उनको destroy कर देता है RBI जो या तो फट गए हैं गल गए हैं या जिनको सरकार ने demonetize कर दिया है demonetize का मतलब हो गया कि अब वो legally circulate नहीं हो सकते अब वो हमारे देश में legal tender नहीं रहे है अगर आप 500 का पुराना note लेकर आओगे 1000 का पुराना note लेकर आओगे तो वो legal tender नहीं है वो fiat money नहीं है क्योंकि RBI ने उसे अब decommission कर दिया है demonetize कर दिया है RBI कि जिनके through वो print करवाता है बात समझा रही है तो इसलिए note print करवाना फिर उनको note को adequate quantity में अपने पास रखना ताकि bank को supply कर सके वरना अगर note की कमी हो गई देश के अंदर तो bank के उपर और RBI के उपर विश्वास ही खतम हो जाएगा लोगों का ऐसा होगा के नहीं होगा इसके इलावा RBI is the regulatory body it is the financial supervisor also regulatory body है और financial supervision का काम करती है financial supervision मतलब कहीं banking fraud तो नहीं हो रहा कहीं देश में कोई financial scam तो नहीं हो रहा banks सही तरीके से चल रहे है या नहीं चल रहे है और अगर कहीं पर fraud हो रहा है तो जनता के interest को protect करने का भी ये काम करती है banking और financial system के operations का ध्यान रखते हुए ताकि जनता का confident system में बने रहे जो लोग पैसा जमा कराते हैं बैंकों में उनका विश्वास बना रहे और सस्ती cost पर बिना customers के साथ fraud करे banking services public को provide की जाए public के साथ किसी तरीके का कोई भी fraud ना हो इसके इलावा इंडिया के पास दूसरे देशों के साथ trade करने के बाद काफी foreign exchange आता है dollar आता है pound आता है yuan आता है yen आता है ये कहां रखा जाता है ये किस की तिजोरी में रखा जाता है ये RBI की तिजोरी में रखा जाता है Reserve Bank of India की RBI की तिजोरी जो है उसे foreign exchange reserve कहते है लगबग साड़े 500 से 600 billion dollar के करीब इंडिया के foreign exchange reserve में पैसा पढ़ा है मैंने आपको ये range बताई है क्योंकि ये उपर नीचे होता रहता है हमारे foreign exchange reserve में चार चीजे रहती है यहां पे लिख रहा हूँ क्या क्या रहता है एक तो है दूसरे देशों का foreign currency asset जिसमें दूसरे देशों की foreign currency dollar, pound, yen, yuan ये सब पढ़ा रहता है foreign currency asset कहा जाता है दूसरे देशों की currency आपके पास होना अगर दूसरे देश की currency आपके पास है तो यहां पे आता है बच्चा पूछ रहा है sir, RBI inflation कैसे control करता है बेटा, सब कुछ line में है आपको सवाल पूछने की दरूत नहीं पढ़ेगी आने वाले lectures में है मैं सब पढ़ाऊंगा को आपकी अलग-अलग policies पढ़ाऊंगा quantitative policies, quantitative measures, qualitative measures यह सब आपको मैं बताऊंगा CRR, SLR, bank rate आपका इसके अलावा moral persuasion सब पढ़ाऊंगा रुप तो जाओ, सबर करो सबर कफल मीथा होता है अब सुनिए, एक तो आगया foreign currency asset दूसरा आगया आपका gold RBI के तिजोरी में gold gold मतलब हीरे मोती जवारात वाले वो जो गले में पहनते हो necklace वो नहीं होगा gold का मतलब है gold bullion बड़ी-बड़ी सोने की इटें और क्या आप जानते हैं इंडिया का majority of the gold is in foreign banks इंडिया में जितना भी gold है उसका majority हिस्ता तो foreign banks में European banks के पास है हमने अपने पास भी नहीं रखा हुआ है वो हमारा gold पर हमने अपने पास नहीं रखा हुआ हमने दूसरे देशों के अंदर रखा हुआ है दूसरे बैंकों में रखा हुआ है तो gold bullion भी आता है third next क्या आता है next आता है SDR special drawing rights आपने IMF का अगर नाम सुना है दो जुड़वा संस्ता हैं दुनिया के अंदर एक है world bank और एक है IMF उनके पास इंडिया का कुछ पैसा जो कि इंडिया emergency situation में withdraw कर सकता है उसे कहा जाता है special drawing rights 1991 में हमें यहां से मदद लेनी की जरूद पड़ी थी SDR की मदद लेनी की दरूद पड़ी थी इसे कहा जाता है special drawing rights SDR चौथा आता है आपका D option आता है RTP और इस पर UPSC सवाल पूछ चुका है RTP है reverse tranche position और UPSC के द्वारा सवाल आ चुका है यह पैसा भी जैसे SDR है वैसे RTP है IMF के पास पढ़ा रहता है मान लो कल को हमारे देश में कभी ऐसा हो ना और कभी होगा भी नहीं कि financial crisis आ जाए हमें तुरंत पैसे के दरूद है तो हमारा जो पैसा RTP के फॉर्म में IMF के पास international monetary fund जो कि United Nations की एक body है वहाँ पे जमा है हम तुरंत सौ प्रतीशत उस पैसे को मगवा सकते हैं बुलवा सकते हैं RTP क्या होता है वो पैसा जो आपने gold में originally जमा कराया था IMF बना था 1944-45 में World War II के खतम होने के बाद एक साथ दो संस्थाय बनी थी अमेरिका के New Hampshire के अंदर जहाँ पे आपको Bretton Woods Twins कहा जाता है जुडवा कहा जाता है World Bank और IMF को जिसमें से IMF International Monetary Stability और International Monetary Cooperation का काम करती है अब इंडिया एक शुरुवाती member है एक founding member है शुरुवात में जब हम member बने थे तो हमें कुछ पैसा advance में gold के तौर पर जमा कराना पड़ा था हमें शुरुवात में member बनने पर कुछ पैसा देना पड़ा था अब वही पैसा अगर कभी भी हमारे देश में financial crisis आती है reserve reverse transposition के तौर पर पढ़ा है मांग सकते हैं और ले सकते हैं तो वो country IMF से help मांग सकता है कि वो जो हमने पैसा हर साल जमा कराते हैं SDR के अंदर डालते हैं हमारे पास जितने भी billions of dollars के SDR है उसका इतना पैसा हमें भेज दो कुछ दिन बाद चुका देंगे इंडिया को ये मदद के तोल पर मिल सकता है जब इंडिया चाहे इसलिए special drawing rights IMF के द्वारा जो एक issue किया जाता है वो हमारे foreign exchange reserve का part माना जाता है क्यों कभी भी उधार चुकाना होगा पैसा चाहिए होगा तुरंत आप इन दोनों को SDR को और RTP को मगवा के पैसा चुका सकते हो और जो पैसा आप किसी को चुकाने के लिए रख सकते हो तो वो तो एक तरीके से आपका reserve ही है वो तो एक तरीके से आपका एक reserve currency ही है आप पैसा किसी को भी दे पाओगे आप पैसा किसी को भी चुका पाओगे yes or no जैसे for example मैं आपको बोलू कि बिटा कभी भी पैसे की जरुवत पड़े count on me, I will come and help you आपको मैं पैसे सायता दूँगा अब आप मुझे पे निर्भर रहोगे कि in case आपको financial assistance की जरुवत है I will be there to help you in any situation तो कही न कही आप मान सकते हो कि आपके पास जो अपना पैसा पड़ा है और जो मैं पैसा आपको दूँगा वो आपके दुख सुख में आपके काम के तौर पे आएगा, आपको help करेगा है ना, तो ये foreign exchange reserve इंडिया में RBI समालता है RBI manage करता है RBI हमारे देश में foreign currency अपने पास लगता है RBI के पास कई सारी powers भी है कि इसको मैं clean कर रहा हूँ page को, ठीक है न, जिन्हों ने लिख लिया ठीक, वो बाकी बाद में, recordings में देख सकते है दूसरी बाद, अब RBI एक कानून है, FEMA पहले होता था, FARA इंडिरा गांदी जी के टाइम पर 1973 में कानून था, FARA foreign exchange, regulation R से important है, regulation यह कानून होता था, जिसमें अगर आपके पास foreign currency पकड़ी गई तो बेटा, यह तो एक criminal offense है और आपकी जिमिदारी है that you have to prove कि आपने कुछ गलत नहीं किया कितना draconian law था कितना खतरना कानून था कि आपको prove करना पड़ता था कि आपने कुछ गलत नहीं किया और आपके उपर आपराधिक मामला चलेगा आपके foreign currency को पूरी तरह regulate किया जाता था और इंडिया में लोग दरते थे foreign currency रखने के लिए क्योंकि उस time पर smuggling भी बहुत होती थी अब मैं एक attache भरके अगर Indian note रख रहा हूँ ठीक है ना मालो एक करोड रुपे मेरे को save करने है ठीक है ना अगर मैं attache भरके Indian note रख रहा हूँ तो इतनी बड़ी bag मैं एक करोड रुपे भरेंगे बट इतने छोटे से bag में मैं इस पास dollars या euro भर जाएंगे क्योंकि एक dollar 80 रुपीज कुछ का है तो मेरे पास छोटे से bag में अगर मैं dollar रखूँ तो एक करोड वर्थ के dollar आ जाएंगे तो इसलिए लोग dollar में या दूसरी currency में पैसा smuggle करते थे आप देख लो पुरानी हिंदी पिक्चरों के अंदर भी villain कौन होता था villain होते थे smugglers villain होते थे वो लोग जो smuggling का काम करते थे हाँ या ना सब को याद है पुरानी हिंदी पिक्चरों में ये देखा ही होगा आपने सब लोग smuggling का काम करते थे उस time पर उस movies में दिखाया जाता था अब हमारे पास आ गया है foreign exchange management act जो अब currency को control करता है और manage करता है management का काम करता है कि आप foreign currency रखते हो ठीक है RBI को बता दो कितनी है हम manage करेंगे उन्हें अब ये civil offense ए criminal offense नहीं अगर आपके पास illegal तरीके से foreign currency पकड़ी गई और अब government के पास burden of proof है government को proof करना पड़ेगा कि आपने कुछ गलत किया है तो अब काफी relax कर दिया गया काफी liberal system आ गया है और foreign exchange management act की powers के तहट इंडिया में foreign exchange manage किया जाता है किसी के द्वारा तो किया जाता है RBI के द्वारा जो foreign exchange reserve इंडिया के समालता है हमारे देश में रुपे के exchange rate को stabilize करता है World Bank IMF और अलग-अलग countries के साथ बातचीत करता है इंडिया के foreign exchange reserve के बारे में हमारे देश से जो इंडिया के बाहर trade हो रहा है क्योंकि देखो आपको अगर इंडिया के बाहर trade करना है तो आप गांधी जी वाला note दोगे US से कुछ खरीद रहे हो वो नहीं लेंगे आप बाकी देशों को इंडियन रुपीज में पे कर रहे हो वो नहीं लेंगे अरे रशिया तक नहीं लेता रशिया तक अब है कुछ दिन पहले कह रहा था कि या तो दिरहम में payment कर दो या तो चाइना के युवान में पे कर दो हलाकि बीच में उन्होंने रुपे में payment लेना शुरू किया था पर उनके पास इतना रुपिया इखटा हो गया वो हमारे साथ ट्रेड उतना जादा नहीं करते हैं रशिया हम से जादा कुछ नहीं खरीता बलकि हम रशिया से बहुत सारे रशियन प्रोडक्ट खरीते हैं जिसमें सबसे उपर रशियन पेट्रोल और रशियन ओईल था जो हमें discounted price पर मिल रहा था तो रशिया ने का रुपे का हम क्या करेंगे हमारे पास तो भंडार भरा हुआ है रुपे का आप एक काम करो आप धिरम ले आओ धिरम है United Arab Emirates की करंसी आप रुपिया ले आओ वो नहीं ले पाएंगे धिरम ले ले लेंगे युवान ले आओ चाइना की करंसी वो ले लेंगे इंडिया ने का हम क्यों चाइना की करंसी रखने वाले हैं हम तो चाइना की करंसी कता ही न इने तयार होते हैं, तो हमें अपनी तिजोरी में ये वाली करंसी रखनी पड़ती है, because we have to buy a lot of things, in fact इंडिया को oil, petrol, diesel ये सब खरीदना होता है, petroleum products, electronic products खरीदने होते हैं, हमें medicines चाहिए होती है, gold चाहिए होता है, जो दूसरे देशों से खरीदते हैं, जिसकी इंडिया में domestic demand बहुत ही बड़े level पर आपको देखने मिलती है, बहुत भारी स्थर पर बहुत बड़े स्थर पर demand है, इसी लिए RBI इस demand को पूरा करने के लिए, इंडिया के अंदर foreign exchange रखता है, manage करता है, जब भी दूसरे देशों को payment करनी है, आप कुछ समान खरीद रहे हो, RBI के पास दो account है, एक है RBI का current account, current account transactions के लिए, एक है capital account, हम जब balance of payment पढ़ेंगे, तब इसको और गहराई से पढ़ेंगे, current account के अंदर एक साल, या उससे कम समय की transactions आती है, one year or less, जिसमें रोज मर रहा है, जो goods and service खरीदते हो, चाइना से mobile phones खरीदते हो, ट्रेड करते हो, व्यापार करते हो, वो current account के तहत आता है, जिसमें goods का exchange आता है, short term nature का समान जो खरीदते बेचते हैं, वो current account में आता है, अब मुझे चाइना से कोई चीज मगानी है, या मेरे को रहशिया से कोई चीज मगानी है, या अफगानिस्तान से, या उस्ट्रेलिया से, या यूएस से, या कैनेडा से, तो उस देश की currency चाहिए, मैं अपने रुपे को exchange कर सकता हूँ, मतलब current account में convertibility 100% allowed है, convertibility का मतलब है trade करने के लिए, व्यापार करने के लिए, अगर आप रुपे को डॉलर में या डॉलर को रुपे में convert कर रहे हो, it is totally acceptable, it is completely allowed बिना किसी पाबंदी के, बट एक बात बताओ, आप कहते हो, ना जी ना, मैं तो कनिड़े जाके वहाँ पर पिलोट खरीदूँगा, I will buy a piece of land, a parcel of land in Canada, give me permission, government says that we will give you permission, but up to a certain level, because we only allow partial convertibility, we allow partial, partial convertibility in capital account, capital account में, जिसमें आप convert करा रहे हो, पैसे को convertibility देख रहे हो, दूसरे देश में invest करने के लिए, foreign investment ले जाने के लिए, ऐसे तो हमारे देश से भर-बर के foreign investment दूसरे देश में चली जाए, फिर हमारे देश का क्या होगा, जो कि एक good developing economy है, हमारे देश से loan दूसरे देशों में चले जाएगा भर-बर के, तो basically आप समझ सकते हो, that we cannot allow taking money from our country for capital purpose, long term purpose, as it affects our economic position, तो हम full convertibility allow नहीं करते हैं, 1999 के आसपास हमारे पडोसी South East Asian मुलकों ने, देशों ने, जिसमें Thailand हो गया, Singapore हो गया, Indonesia हो गया, इन्होंने full convertibility allow कर दिया, और उनकी economy एक deep crisis में चली गई, जिसे कहा जाता है, East Asian crisis, East Asian crisis की वज़े से, उनकी अर्थिवस्ता बहुत ज़्यादा crisis situation में चली गई, तो आपको basically ये देखने मिलेगा, कि ऐसी situation में partial convertibility इंडिया ने allow करी है, वो गलती जो East Asian economies ने करी थी, वो गलती इंडिया नहीं दोहरा रहा है, हमने पूरी तरह convertibility allow नहीं करी है, हला कि हमारे पास तारापोर कमिटी है, एक कमिटी बनाए गई थी सरकार की, जिसने कहा कि यहाँ पर पूरी convertibility allow करो, बट अभी हम फूक फूक कर कदम रख रहे हैं, सोच समझ कर कदम रख रहे हैं, जिससे इंडिया के अंदर हम banking sector को properly manage कर सकें, banking sector को properly control कर सकें, ठीक है जी, तो यह आपका याद रखना है कि RBI के जो पैसा reserve में रखने की power है, जो money को store करने की power है for people like us, जो power है foreign exchange को store करने की उसके तहत आती है, इसके लाबा RBI payment and settlement system के तहत regulator है, and supervisor payment and settlement system, हमारे पात 2007 का एक कानून है, payment and settlement act, जो इस payment and settlement system के तहत आता है, आपके देश में UPI technology है, unified payment interface, जो की भारत interface for money नाम के application के माध्यम से run की जाती है, जिसका API, API मतलब आप कोई app बनाते हो, दूसरे app के साथ integrate करना चाते हो, जैसे beam app है, यह भारत सरकार ने बनाई, UPI technology के लिए, पर उसका API दे दिया, हमने private companies को Google पे को, phone पे को, Paytm को, और उनके माध्यम से भी आप beam app यूज़ कर सकते हो, क्योंकि beam app का API, in private apps में connected है, समझार यह बात, जैसे होता है न, कई सारे website पर आप Google से login कर पाते हो, क्यों, क्योंकि उसका API उसके साथ जुड़ा हुआ है, इसी तरीके से, भीम का API प्राइवेट प्लेयर्स के साथ जुड़ा हुआ है, तो हमने तब allow किया था, कि हम digital payment कर पाएंगे, अब तक क्या हो रहा था, कि आपके पास जो currency note है, उसी का digital version, मैं आप digital payment कर पा रहे थे, पर आप आपके लिए, specially digital form of currency प्रिंट हो रही है, जिस पर गांधी जी की भी photo नहीं है, जिस पर प्रॉपरली लिखा होता है, कि 200 रुपे का है, 500 रुपे का है, और serial number लिखा होता है, आपका जो paper form of currency थी, पहले उसी को digitally मान लिया जाता था, बट अब जो सरकार ने trial के तौर पे, दिसंबर 2022 में ई रुपी प्रोजेक्ट शुरू किया है, इसमें आपको digital form of currency डिरेक्ली इशू हो रही है, digital coupon की तरह, कि इसका इस्तमाल कर सकते हो, आगे payment देने में, मान लो, मुझे 1032 रुपे किसी को देने है, तो पहले मैं 500-500 के 2 digital e-rupee इशू करवाऊंगा, फिर मैं 20 और 10 रुपे के note इशू करवाऊंगा, फिर मुझे 2 रुपे का coin, digital coin इशू कराना पड़ेगा, तो it is very similar to your normal currency payment system, जहाँ पर 1032 देने के लिए, आपको 500-500 के 2 note देने पड़ते हैं, 20 और 10 का note देना पड़ता है, 10-10 के 3 note, जो भी है, in whatever permutation combination, it would have happened, e-rupee, digital form of currency आई है, नई तरीके की, जहाँ पर पैसा सीधा digitally print हो रहा है, अभी क्या हो रहा था, paper form में print होता था, उसका digital version आप पे करते थे, बट आगे क्या होगा, आगे आपका electronic form में ही currency आ रही है, issue हो रही है, और ये RBI के payment and settlement system के तहट, permission के साथ हो रहा है, ये बात आपको याद रखनी है, इंडिया में ये सब काम, इस प्रकार किया जाता है, इस तरीके से किया जाता है, ताकि जनता को नए नए तरीके से, उनके comfort के साब से payment करने का मौका मिले, safety मिले, payment settlement system में, confidence रहे, जनता का हमारी currency में, हमारे note में, तभी जाकर देश का जब विश्वास रहेगा currency में, तभी देश चल पाएगा, RBI banker to the government, and banker to the banks भी कहा जाता है, RBI banker to the government, government के बदले, RBI उधार लेता है, मतलब government RBI को बोलती है, कि जनता से जाकर, हमारे लिए 1000 करोड रुपे उधार ले लो, RBI कहता है, जी हुजूर, government के बिहाफ पर, bond issue करता है, bond क्या होता है, bond एक written document की तरह है, एक written contract की तरह है, जिसमें RBI public से पैसा ले रहा है, मानलो मैंने एक लाग रुपे इन्वेस्ट कर दिये, आपने दो लाग रुपे इन्वेस्ट कर दिये, हमको बदले में, RBI से government of India के letterhead पर, मतब सरकार का stamp लगा होगा, एक written bond मिलेगा, contract मिलेगा, एक agreement मिलेगा, इसमें लिखा होगा, कि सरकार आज तुमसे इतने सालों के लिए पैसा ले रही है, इतने interest rate पर, जो कि पैसा तुमें उतने time period के बाद चुका दिया जाएगा, उतने rate of interest पर, यह होता है bond, एक written document, एक written contract, एक written agreement उधार लेने का, एक written proof उधार लेने का, तो government का banker है, government की कई सारी banking activities, RBI perform करता है, और foreign banks, Indian bank, सरकारी, private bank, सारे bank, RBI के control में आते हैं, जितने भी cooperative bank है, RBI के control में आते हैं, उनके अंदर, जितना customers के account है, RBI के अंदर control में आते हैं, RBI हमारे देश में, banking activities का ख्याल रगता है, तो सरकार का भी, और सरकार सिफ center government नहीं, center government और state government, दोनों का banker RBI है, center government के level पर भी, जैसे reserve bank of India है, state में, reserve bank of state नहीं होते हैं, हमारे देश में, हमारे देश में एक RBI है, reserve bank of India है, center level पर, जो की center government के लिए भी काम करता है, और state government के लिए भी काम करता है, और banks जो private bank, Indian bank, सरकारी bank जितने भी है, उनका भी खयाल रखता है, उनके भी regulation का काम करता है, और rules and regulations बनाता है, बैंकों को हर समय कुछ पैसा, अपने पास reserve में रखना होगा, एक बात बता, आप कल सुबह bank गए, bank ने कहा कि हमारे पास पैसा ही नहीं है, आपको देने के लिए, आप किसी सरकारी bank में गए, या private bank में गए, आपका कितना विश्वास कम हो जाएगा, banking sector में, और इस डर की वज़े से, कि लोगों को जब डर लगने लगेगा, कि यार बैंक के पास तो पैसा ही नहीं है, हमारा पैसा चुकाने का, लोग की अंदर एक fear psychosis, एक डर, एक apprehension पैदा हो जाएगा, जिसे bank run की situation कहते हैं, and this is a very bad, very negative situation, जहां पर लोग भागते हैं, अपने बैंकों से अपना पैसा निकालते हैं, और उस विएसे, bank collapse कर जाते हैं, इसी साल अमेरिका में, तीन bank collapse करे हैं, जिसमें सबसे पहला आपका bank हो गया, कौन सा bank है सबसे पहला, हमारा पहला bank है, signature bank, सिलिकॉन वैली बैंक दूसरा है, और फर्स्ट रिपब्लिक बैंक तीसरा है, इसके लावा स्विजलेंड का भी credit suiz, एक ऐसा international banking institution था, उसके भी हालत काफी खराब हो गई, और एक student पूछ रहा है, इई रूपी इशू करने का फाइदा क्या है, आपको वही paper form में नहीं note चापना पड़ेगा, तो वो पैसा बचेगा, digital form में चापने का क्या ही पैसा है, सोचिए, paper form में चापने का पैसा बचेगा, paper form में आपने currency print करी, तो वो 5 साल बाद, 10 साल बाद note फट जाता है, खराब हो जाता है, तो RBI का note print करने की cost भी बहुत आई, और फाइदा भी नहीं हुआ, सीधा digital form में करोगे, तो आजकल वैसे भी digital payments बढ़ती जा रही है, तो लोग directly digital pay कर पाएंगे, digitally pay कर पाएंगे, और इसलिए लोगों के लिए भी convenient रहेगा, time बचाएगा और hassle free है, अब मेरे जेब में पढ़ा हुआ पैसा जेब कट सकती है, पर मेरे e-rupee wallet में पढ़ा हुआ पैसा असानी से चोरी थोड़ी ना हो सकता है, कई सारे फाइदे हैं e-rupee के, आगे एक बार बात करूँगा मैं, e-rupee के फाइदों के बारे में, benefits के बारे में, तो RBI is the banker to the government and RBI is the banker of the banks, बलकि banks को rules and regulations के तहित कुछ पैसा reserve में, SLR, CRRB रखने की अनुमती देता है, वो आगे जब हम monetary policy पढ़ेंगे तब इसको बारे में पढ़ेंगे, कई सारे developmental functions हैं RBI के, RBI इंडिया के अंदर, banks के development के लिए, banking system के development के लिए काम करता है, operate करता है, ताकि देश में विश्वास बना रहे हैं लोगों का, banks के अंदर विश्वास बना रहे हैं, banks के उपर trust बना रहे हैं, RBI के पास जो excess पैसा surplus में होता है, वो भारत सरकार को transfer कर देता है, जरूरत पढ़ने पढ़े, तो ये कुछ points थे, lender of the last resort है, कभी भी bank fail होने के कगार पर है, जब कोई मदद करने नहीं बचता, तो RBI सामने आता है, और उस bank को संकट से बाहर खीच लेता है, उस bank को financial crisis में जाने से बचाता है, ये है RBI का role इंडिया के अंदर, कई सारे role आपको देखने मिलेंगे, इसके आगे अगली class में हम continue करेंगे, monetary policy क्या होती है, वो समझेंगे banking activities और non-banking finance companies, इंडिया में किस तरीक इसे काम करती है, आने वाले कुछ lectures में discuss किया जाएगा, banking chapter 1, हमने पिछली class में RBI और RBI के अलग-अलग functions के बारे में पढ़ाई करी थी, Reserve Bank of India आखिरकार कौन सी संस्ता है, काम क्या करती है, और उसका impact क्या है इंडिया के banking system के उपर, अब आज हम पढ़ने जा रहे हैं, कि इंडिया का banking system आखिरकार चलता किस प्रकार है, हमारे देश में banking system शुरू से अन तक चलता कैसे है, what are the different type of banks in India, और उनको RBI regulate कैसे करता है, साथ-साथ cooperative banks क्या होते हैं, cooperative societies क्या होती है, इनके बारे में हम समझेंगे, NDTL, Net Demand Time Liability ये क्या होता है, इसके बारे में हम समझेंगे, सबसे पहले चीज़ एक bank होता क्या है, मैंने पिशली क्लास में आपको बताया था, banks वो financial institutions होते हैं, वो संस्थाएं होती हैं, जो finance के साथ deal करती है, depositors जिनके पास ज़ादा पैसा पड़ा है, उनसे पैसा लेकर, उनसे पैसा लेकर bank, जिनको loan की ज़रूरत है, जिनको money चाहिए loan के लिए, उनको पैसा प्रोवाइड गरती हैं, तो ये आपका role है, इंडिया के banking system का, अब banking system के अंदर, इंडिया के अंदर आपको देखने मिलता है, कि banks को इस पूरे काम के लिए, इंडिया में अलग-अलग type के banks exist करते हैं, जो की RBI के मार्क दर्शन के तहट आते हैं, RBI दो तरीके से banks को regulate करता है, एक तो है जो scheduled banks है, scheduled commercial banks, अब इनका मतलब समझे, scheduled banks क्या होते है, scheduled commercial banks क्या होते है, इनके बारे मैं आपको मैं बताऊँगा, RBI एक कानून के तहट बनाए गया है, RBI at Reserve Bank of India Act 1934, उसके second schedule में कुछ banks का नाम लिखा हुआ है, उसके second schedule में कुछ banks का नाम लिखा हुआ है, वो banks जो की RBI से, जब भी उन banks में कोई crisis होगी, तब मदद पराप्त कर सकते हैं, और जो banks RBI से मदद पराप्त नहीं कर सकते, उन्हें non-scheduled banks कहते हैं, although RBI इनको भी कुछ extreme cases में, emergency cases में, क्योंकि जनता का पैसा पड़ा है इन बैंकों में, मदद कर देती है, help कर देती है, but normally आपको देखने मिलेगा, scheduled banks पे ही RBI का बस चलता है, RBI कंट्रोल करता है, RBI प्रयास करता है, कि scheduled banks को जादा से जादा regulate कर सके हैं, अब scheduled banks के अंदर आपको एक चीज़ देखने मिलेगी, कि कुछ bank पैसा कमाने के लिए, profit कमाने के लिए काम करते हैं, वो कहते हैं, हम उन्हें बैंकों को कहते हैं, commercial banks, कुछ bank होते हैं, जो सिर्फ cooperative purpose के लिए काम करते हैं, उन्हें हम कहते हैं cooperative bank, cooperative purpose मतलब अपने members की भलाई के लिए, अपने सदस्यों की भलाई के लिए, जितने भी members के द्वारा bank open किया गया, members ही actually owner है उस bank के, commercial bank को चाहिए profit, रोकड़ा, जितना profit मिले उतना अच्छा है, अच्छा commercial banks में आपके public sector banks, सरकारी banks आते हैं, public sector banks, जिसमें आपको 11 nationalized banks, इंडिया में 11 ऐसे bank जो की, पहले के time पर private होते थे, पर आज nationalized हो गया है, nationalization हो गया है उनका, जैसे कि आपका पंजाब national bank, जैसे कि आपका union bank of India, ये nationalized bank है, इनके इलावा आपको एक SBI देखने मिलता है, state bank of India, state bank of India अपने आप में पूरा एक group होता था, जिसमें state bank of Patiala, state bank of Mysore, अलग-अलग state banks होते थे, आज एक state bank of India बन लिया है, ठीक है ना, ये private, public sector banks की category है, और ऐसे ही private banks भी होते है, अब private banks Indian होंगे या foreign होंगे, Indian private banks भी है, जैसे कि ICICI, HDFC, और private foreign banks भी है, जैसे कि City bank, standard chartered, etc. इस तरीके से इंडिया की commercial banking activity चलती है, पर कभी आपने ये सोचा है, कि इसकी शुरुआत कब से होई है, इंडिया में banking की शुरुआत 1770 से 1770 से आपको देखने मिलेगी, पहला इंडिया का bank कौन सा था, ये थोड़ा trivial GK हो गया, जो कि SSC जैसे examo में, state pieces जैसे examo में पूचा जाता है, बट नंदलेस हमें याद रखना है, क्या पता UPSC prelims में multi statement question में से, एक statement में पूच लिया जाए, कि इंडिया का पहला bank कौन सा था, 1770 के अंदर bank of हिंदुस्तान था, मैंने क्या बोला, ऐसे questions exam में अगर पूचे जाएं, तो आपको knowledge होना जादा better है, bank of हिंदुस्तान पहले bank के तौर पे इंडिया में open किया गया था, ताकि हम जादा से जादा इंडिया के अंदर, Britishers के banking sector में influence को बढ़ते में देख सके हैं, अंग्रेजों नहीं शुरू किया था, और Indians के लिए नहीं किया था, आपको ये मत ये नहीं लगना चाहिए, कि हमारे से बहुत प्यार था अंग्रेजों को, हमारी भलाई के लिए bank open किये, उन्होंने ऐसा कुछ नहीं है, जितने भी British merchant इंडिया आते थे, व्यापारी इंडिया आते थे, East India Company के भिहाफ पे, उनको चाहिए होता था कि कहीं पैसा जमा करा हैं, और Britain ले जाने में, वापस UK ले जाने में मदद हो सके, बैंकिंग सिस्टम इंडिया के अंदर, आजादी से पहले भी, प्री इंडिपेंडेंडेंस फेज में भी था, ठीक है न, जिसको मैं कहता हूँ, प्री इंडेंडेंडेंस फेज, प्री 1947, जिसमें सबसे पहला बैंक इंडिया में जो open हुआ था, अब आप कहों के सर, मुझे लगता था कि सबसे पहला बैंक था, ऐसा नहीं है, स्टेट बैंक अफ इंडिया तो बहुत लेट वजूद में आया है, और स्टेट बैंक अफ इंडिया कोई एक बैंक नहीं था, बलकि तीन अलग अलग बैंक को जोड़कर पहले इंपीरियल बैंक ओफ इंडिया बनाये था, फिर उसके बाद तीन बैंकों को जोड़कर, जो इंपीरियल बैंक बनाये गया है, उसी का नाम बदल का स्टेट बैंक रखा गया, जो मैं बताना चालूँ बात वो इस प्रकार है, कि चलो ज़रा टाइम कैपसूल में बैठके 1806 में, 1806 में इंडिया में एक बैंक खुला कैलकटा के अंदर, बैंक ओफ कैलकटा उसका नाम था, और बैंक ओफ कैलकटा पहला हिस्सा बना, हमारी इस तीन हिस्सों की पजल के अंदर, 1806 के अंदर, लगबग 200 साल पहले, फिर बंबई के अंदर एक बैंक खुलता है, 1840 के अंदर, और आपको अगर थोड़ा हिस्ट्री इतिहास का पता है, तो इंडिया के तीन बड़े हिस्से थे, जिन पर अंग्रेज़ों का कपसा था, जिनको वो अपने प्रेसिडेंसी टाउन कहते थे, एक था बंगाल, एक था मदरास, और एक था बॉम्बे, यह तीनों मेजर प्रोविंसिस थे, या प्रांत थे, जिनको ब्रिटिशर्स क्या कहते थे, प्रेसिडेंसी टाउन्स कहते थे, अब इन प्रेसिडेंसी टाउन्स के अंदर, बैंक खुलेंगे तो उनको क्या कहेंगे, प्रेसिडेंसी बैंक कहेंगे, जिसमें बैंक ऑफ कालकटा, बैंक ऑफ बॉम्बे, नेक्स जो था, वो बॉम्बे में खुला, और तीन साल बाद ही 1843 के अंदर मदरास के अंदर बैंक खुला बैंक ओफ मादरास अब ये तीनों बैंक काम करते रहे इंडिविजुली अपने अपने शेत्र में अलग तरीके से ये बैंक्स खुद अपनी पावर रखते थे खुद अपने पावर फंक्शन को पर 1921 में जाकर ये तो 180 6 में बना और 440 में बना अठार तरह पर 1943 के औंदर एक बड़ा चेंज हुआ 1921 के अंदर क्या हुआ इन तीनों बैंकों को एक साथ जोड दिया गया कैलकठा, बॉंबे और मदरास के तीनों बैंक एक साथ जुड गए और बना Imperialmodern clouds of India imperial bank of India SBI का पुराना version मान लो Imperial Bank यूझी अंग्रेजों के अधिकार के तहट था इसलिए इसको Imperial Bank कहा जाता था HAR एक संप्राइशक शक्ति थे एक उन्प gay सभाणरी के इस लिए गया प्राइवेट से प्राइवेट स्टेक होल्डर खतम सरकार ने पैसा ले लिया पैसा देकर इस बैंक का उनर्शिप ले लिया और बना इंडिया में स्टेट बैंक ऑफ इंडिया और इस तरीके से स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का इंडिया में जनम हुआ स्टेट बैंक कहीं कोई problem तो नहीं हो रही है और उस banking system का ही हिस्सा कौन सा है उस banking system का ही हिस्सा आपका SBI है तो ये बात याद रखनी है इसके इलावा थोड़ा और अगर इतिहास को खगोलोगे सबसे पहले timeline में हम 1770 में पहुँचे थे बैंक ओफ हिंदुस्तान बना था जितनी जल्दी बना उतनी जल्दी बंद भी हुआ बहुत सारे losses इसको सफर करने पड़ रहे थे इस वैसे इसको जल्दी से जल्दी बंद करना पड़ा ठीक है न उसके बाद आपको देखने मिलेगा जनरल बैंक ओफ इंडिया 1786 में बनाया था बैंक ओफ हिंदुस्तान आपका ये 1770 में बना था बैंक ओफ हिंदुस्तान 1786 के अंदर जनरल बैंक ओफ इंडिया बनाया गया जतनी जल्दी ये भी बना उतनी जल्दी आपका ये close हुआ जनेरल बैंक ओफ इंडिया यह आप नोट डाउन कर सकते हैं जनेरल बैंक ओफ इंडिया 1786 में बना था अच्छा इसके आगे क्या हुआ इसके आगे इंडिया में कई सारी कंपनीज खुली जिन्होंने बैंकिंग अक्टिविटीज को शुरू किया और यह सब प्राइवेट थे यह सब प्राइवेट तोर पे काम कर रहे थे और ब्रिटिश ओंड थे की ब्रिटिशS के दौरा इनका मालिककान हंग रखा गया था पर इंडिया में ऐसा कौन सा बैंक आया जो पहली बार इंडियन ओंड था तो वह 1865 के अंदर अलाबद के अंदर बनाए गया अलाबद बैंक फरस्ट इन-डियन-ओंड थी 1865 के अंदर इंडिया के द्वारा इंडिया में एक बैंक खुला इंडियन के द्वारा बहुत बड़ी बात है क्योंकि उस टाइम पर अंग्रेजों का बोल बाला था और भारतिया आगे बढ़कर ऐसा इनिशेटिव लेते हैं आचा ऐसा सेकेंड बैंक जो इंडियन ओंड हो इंडियन ऑपरेटेड हो इंडियन मैनेश्ट हो वो था पंजाब नाशनल बैंक 1895 में लाहॉर में खुला लाहॉर बहुत एतिहासिक शहर आज तो चलो पाकिस्तान में चला गया यहां पे खुला था इसमें लाला लाचपत राए और कई सारे लोगों की मेहनत शामिल थी हो बना बैंक ऑफ इंडिया मुंबई के अंदर अगर इतिहास आपने पढ़ा है इतिहास में आपने पढ़ा होगा सूरत स्प्लिट हुआ हिस्ट्री में आपने पढ़ा होगा कि इंडिया के अंदर अंग्रेज जो थे ब्रिटिश जो थे वो मॉरले मिंटो रिफॉर्म्स लानेवाले थि यह उसी समय के आस पास का समय है जब बंगॉल का डिवीजन हुआ था डो हिस्स्व में बाठ दिया बंगॉल को और बंगॉल को जब 20 में बात दिया एक साइट पर हिंदू मैजोरेटी थी और एक साइट पधे मुस्लिम मिजॉरटी थी उस टाइम पर हमने लगा कि यह whisky unity को बढ़ावा देना है Hem हमें अपने इंडियन council को बढ़ावा देना इंडियन इंडियन श्कूल्स को बढ़ा देना है इंडियन इंडियन बैंक बना क्यों कि इस टाइम पर कई सारे बैंक्स ओपन हुए स्वदेशी मूव्मेंट के तहर्त हम नहीं चाहते थे विदेशी बैंक को को यूज करें हम उन्हें बॉयकॉट करना चाहते थे उनको बॉयकॉट करेंगे तो कोई अल्टरनेटिव भी तो चाहिए इ तो याद होगी 1926 में हिल्टन यंग कमिशन बना था 1934-35 के अंदर आर्बियाई का एक्ट आया 1937 तक आर्बियाई का हेड़कॉर्टर कैलकटा में था उसको मुंबाई लेकर आये 1949 में एक प्राइवेट इंस्टेटूशन क्योंकि वो 1934-35 से 1934-35 से 1949 तक एक प्राइवेट इंस्टेटूशन की तरह चल रहा था प्राइवेट से उसका नाशलाइजेशन हुआ आर्बियाई को बैंक्स के ऊपर रेगुलेशन पावर देने के लिए बैंकिंग कमपनीज आक्ट बनाया जिसको आज बैंकिंग रेगुलेशन आक्ट के नाम से आप जानते हैं ये लिख लीजेगा इंपोर्टेंट है प्रिलिंस में कहीं भी पूछा जा सकता है 1949 के अंदर बैंकिंग रेगुलेशन आया जिसने आर्बियाई को बैंक्स के ऊपर रेगुलेट करने की पावर दी थी और आर्बियाई बन गया इंडिया का रेगुलेटरी सेंट्रल बैंक जैसे बाकी देशों में जैसे अमेरिका में फेडरल रिजर्व है फिर हमें मिल सेविंग्स अकाउंट पर यह इतना तेजी से बढ़ नहीं पा रहा था क्यों कि बैंक्स जादा तर प्राइवेट ओरिजन के होते थे और उन्हें क्या फरक पड़ता है कि कोई गरीब इंसान को फाइदा मिले या ना मिले तो इसलिए प्राइवेट ओरिजन के बैंक्स जंता के अकाउंट जादा खोल नहीं पारे ते गरीब जंता दातर पहुंच नहीं पारी थी उसके बाद पोस्ट इंडिपेंडेंडेंस फेज में इंदिरा गांदी जी के टाइम पर हमें ये खयाल आया कि एक काम करते हैं गरीबी हटाओं का नारा तो दे रहे हैं गरीबी कारी संस्था है अटा सकती हैं तो इन प्राइवेट बैंकों को रातो रात अब गवर्मेंट बैंक बना देते हैं इसलिए 1969 के अंदर गरीबी को कम करने के लिए देश में विरुजगारी कम करने के लिए लोगों को लोन मिल सके हैं इसके लिए हमने बैंकों का नैशलाइज के अंदर तो पहले चौदा बैंक फिर छे बैंक ऐसे इंडिया में प्राइवेट से सरकारी बना दिये गए और क्यों किया गया यह में सवाल बन सकता है पहला रीजन था कि यह जंता तक मासिस तक नहीं पहुंच पारे थे दूसरा रीजन था यह गाओं के इलाकों तक ग्राम एक्सपरिमेंट की बैंक को आपने खोल तो दिया है पर उनका काम एफिशेंटली चली नहीं पा रहा था तो सरकार ने का डूंट वरी हम गाओं गाओं तक बैंकों को पहुंचाएंगे और कमर्शल एक्टिविटीज के लिए कमर्शल बैंक इंडिया में ओपन करेंगे चौदा बैंक पहले 1969 में नैशलाइज हुए और छे बैंक 1980 में नैशलाइज हुए बट इससे भी हमें एक चीज यह समझ आ गई कि इंडिया में नैशलाइजेशन करने के बावजूद कई सारे बैंक बिलकुल गाओं तक नहीं पहुंच पा रहे थे और अगर पहुंच रह है इसलिए लोगों का एक डिस्कनेक्ट था एक कमी थी और खासतोर पerson की इलाखों में डिस्कनेट होता तो हमने कहा गाओं की जरूवत है समझते हुए हम रूरल लेवल पर रिजिनल रूरल बैंक बनाते हैं हर गाओं की जरूवत को समझते हुए अब ऐसा तो नहीं हो सकत था, कि हम एक यूपी का जो बैंक है, उसकी ब्रांच खोल दें, बिहार के अंदर, दोनों का कल्चर अलग है, दोनों की संस्क्रिटी अलग है, दोनों की बैंकिंग अक्तिविटीज का टाइप अलग है, तो हमने का स्टेट लेवल पर गाओं के अंदर जा जा के काम करेंगे, जिसका नाम होगा Regional Rural Bank, शेत्रिय ग्रामीन बैंक, हमने RRB जब इंडिया में establish करे, तब RRB में सबसे पहला इंडिया में establish हुआ था तो प्रतम बैंक establish हुआ था, Regional Rural Bank इंडिया में सबसे पहला प्रतम बैंक था, प्रतम बैंक ने इंडिया के अंदर सबसे पहले लोगों को Regional बैंकिंग गाओं के इलाकों में प्रोवाइड गतना शुरू किया मुरादाबाद से फिर हम बकाइदा कानून लेकर आए रीजिनल लूरल बैंक एक्ट के नाम से और देश के अंदर बैंकिंग एक्टिविटीज गाओं के अंदर भी चल पड़ी आज भी कई सारे गाओं में दूसरे के साथ मर्ज कर दिया आपस में दूसरे के साथ जोड दिया रीजिनल लूरल बैंक का काम क्या है गाओं तक पहुंचके गाओं की दरूरते समझ कर गाओं में बैंकिंग एक्टिविटीज प्रोवाइड करना 1975 दो अक्टूबर से पहला बैंक इंडिया में खुला था वही मैं प्रतम बैंक आपको बता रहा हूं अच्छा यह बैंक खुल तो रहा है इसका मालिक कौन है पैसा कौन लगा रहा है किसके पैसे के बेसिस पर यह बन रहा है रीजिनल लूरल बैंक बनाए जाते हैं फाइनांस मिनिस्ट्री का पैसा लगा कर जहां पर मोदी जी मतब सेंटर गवर्मेंट हमारी 50% पैसा अपनी पॉकिट से देती है सेंटर गवर्मेंट ठीक है न कि आप बैंक ओपन कर लीजे चाहे किसी भी स्टेट में खुल रहा हो बिहार में यूपी में हरियाणा में राजिस्तान में तमिलनाडो में 50% पैसा सेंटर गवर्मेंट द जाते हो तो जो बैंकिंग एक्टिविटी पहले से कर रहे हैं उनका तजुर्बा लेना जादा बहतर है जैसे कि SBI हो गया जैसे कि PNB हो गया जैसे कि Union Bank of India हो गया अलाबाद बैंक हो गया इनके पास पहले से बैंकिंग का तजुर्बा है तो आप इनको बोल सकते हो कि लूरल बैंक तो उसके अंदर 35% पैसा 35% पैसा कौन लगाएगा 35% पैसा लगाया जाएगा किसी स्पॉंसर बैक के द्वारा जैसे यूपी का बड़ा फेमस बैंक है गुरकपुर शेत्रिय ग्रामीन बैंक उसको स्टेट बैंक ओफ इंडिया स्पॉंसर करता है हर्याना के अंदर बड़ा फेमस है हर्याना शेत्रिय ग्रामीर बैंक उसको पी एन बी पंजाब नैशनल बैंक स्पॉंसर करता है आप समझेए मेरी बात तो ऐसे सरकारी बैंक ही स्पॉंसर करेंगे एक और एक्जंपल देता हूँ मुरादाबाद में प्रथम बैंक खोला गया जिसका हेड ऑफिस मुरादाबाद यूपी के अंदर था उसको स्पॉंसर किया था सिंडिकेट बैंक ने सिंडिकेट बैंक भी एक तरीके का एक सरकारी बैंक था जिसने स्पॉंसर किया प्रथम बैंक मुरादाबाद के अंदर मतलब 35% पैसा स्पॉंसर को देना होता है बैंकिंग government bank है वो 35% and state government के द्वारा 15% पैसा लगाया जाएगा तभी open कर सकते हो जी ये बात याद रख लीजेगा all right moving ahead अब मुद्दे की बात बस हमें यही समझनी है कि हमें इंडिया के अंदर banking activities को बढ़ावा देने के लिए काफी reforms करने पड़े थे आजादी के बाहत पर इंडिया म में दिक्कत यह हो रही थी कि development को बढ़ावा देने के लिए कई सारे developmental institutions की कमी मैसूस हो रही थी जैसे गाओ के अंदर जा जाके लोगों को लोन देना है agriculture purpose के लिए लोगों को लोन देना है क्योंकि normally क्या था इंडिया 1947 के बाद एक पूर economy अंग्रेजों से हमने ग्रहन करी इसी धारन करी थी we got a very poor economy from the Britishers 200 साल उन्होंने लुटा हमें हमारी सोने की चिडिया हमें कहते थे और हमें लूट के ले गए अंग्रेज इसी वज़े से आपको देखने मिलता है कि इंडिया के अंदर अब काफी सारे सुधार काफी सारे changes हमें create करने थे तो हमने कहा कि हम इं for agriculture and rural development और नाबाड की शुरुआत हुई 1982 के अंदर शुरुआत में ये RBI के अंदर होता था बट धीरे दीरे इसको RBI के चंगुल से निकाल कर अब Indian government ने खरीद लिया अच्छा कभी मन में ये सवाल या शंका पैदा हो कि नाबाड क्या government owned है जी अब government owned है पहले RBI जैसे autonomous institution क के तहट इक स्वतंत्र संस्था के तहट आती थी अब ये ministry of finance के control में आती है मतलब सरकार ने RBI से इसे कुछ पैसा दे कर खरीद लिया है ये बात आपको याद रखनी है नाबाड सिवा रमन कमिटी की सिफारिशों के basis पर बनाए गए थी इसका कानून आया 1981 के अंदर काम इ के अंदर अगरिकल्चर क्रेडिट डिपार्टमेंट होता था और रूरल प्लानिंग एंड क्रेडिट सेल होता था उनको जोड़ दिया उनको जोड़कर RBI ने बनाया नाबाड को उन दोनों को replace कर दिया और उनकी जगे अब नाबाड ने काम शुरू किया अब भारत सरकार RBI से इसको ले चुकी है 30,000 करोड के capital को इसमें डाला है infuse किया है 30,000 करोड रुपीज के capital को इसमें डाला है capital डालने का मतलब center government इतना पैसा दिया है कि जाओ करो अपनी activities इस पैसे का इस्तमाल करो और करो अपना business in fact कई सारे international organizations हैं जैसे कि आपका world bank उस तक से यह मदद ले देता है और इंडिया के अंदर banking activities को बढ़ावा देता है क्या एक लौता नाबाध ही बनाया गया था RBI के अंडर as a developmental institution नहीं एक और संस्थाती जिसका नाम था NHB National Housing Bank इसको भी RBI के अंडर ही बनाया था आपने कभी home loan लिया है या किसी का सुना है वह home loan ले रहे हैं जैसे HDFC से कोई home loan ले रहा है तो अब ऐसी company जब आपको home loan दे रही है आपके साथ चल कपट जूट ना हो आपके साथ जूट ना कहा जाए regulate किया जाए housing loan market को तो उसके लिए National Housing Bank बनाया गया इंडिया में कई सारी housing finance limited companies है जो लोगों को loan देती है घर खरीदने के लिए ठीक है ना अब 1987 में हमने National Housing Bank Act बनाया जिसका काम 1988 से शुरू हुआ अगले साल से शुरूआत में 1987 में इसको बनाया तक काम इसका अगले ही साल से 1988 से शुरू हुआ अब यह इंडियन गवर्मेंट के तहट आता है अब इंडियन गवर्मेंट ने इसको खरीद लिया है पैसा देकर और इंडियन गवर्मेंट इसे रेगुलेट करता है दिल्ली में सकाट काम क्या है housing finance companies जो है जो company आपको loan देती है घर खरीदने के लिए उ उसके लिए IRDAI है insurance regulatory development authority of इंडिया stock market पे आप share खरीदते बेचते हो आपके साथ कोई fraud ना हो उसके लिए SEBI है securities exchange board of इंडिया आप pension बुढ़ापे में pension प्राप्त करना चाहते हो तो उसके लिए pension product खरीदते हो तो उसके लिए pension fund regulatory development authority है इसी तरीके से नाबाड और national housing bank भी regulatory bodies के economic activity को regulate करना कि कहीं कोई fraud कहीं कोई corruption कहीं कोई illegal activity तो नहीं हो रही है please remember that यह काम होता है basically in organizations का तो इंडिया के अंदर हमने नाबाड और NHB जैसे institution को बनाया हम 1990 में SIDB भी लेकर आए small industries development bank of India जो पहले IDBI bank के साथ ही था बट अब अलग से institution मनाया गया small small IDBI industrial development bank of India इसका नाम था small industrial development bank of India छोटे industries के विकास के लिए bank of India अब आज के टाइम में सरकार की मुदरा योजना चलती है micro unit development and refinance agency क्या बोला मैंने micro unit development and refinance agency सरकार की आज के टाइम में योजना चलती है ना सिड़ी के द्वारा इसको regulate किया जाता है control किया जाता है देश भर में इसकीम को spread किया जाता है ताकि जो छोटे business small industries है उनको पैसा मिल सके loan के लिए उनको पैसा मिल सके अपने business को चलाने के लिए इन छोटे businesses को आप माइक्रो स्मॉल मीडियम enterprise भी कहते हैं क्या कहते हो माइक्रो स्मॉल मीडियम enterprises और यह शुरू इसलिए हुए है to fund the unfunded ऐसी संस्थाओं को credit प्रोवाइड करना जिसको छोटे संख्या में credit देते हैं पैसा देते लोन देते हैं तो उसे कहा जाता है माइक्रो क्रेडिट तो यह माइक्रो क्रेडिट का काम प्रोवाइड करते हैं लोगों को छोटे businesses को छोटे amount में लोन देते हैं गांदी जी का कहना था कि इंडिया के अंदर small businesses cottage industries मतब छोटे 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 businesses कुटीर उद्योग जिसको इंदी में कहते हैं यह हमारा future है देखो तुम बड़ी बड़ी फैक्ट्रिया इंडस्ट्रिया खोल लोगे वह मशीन ले आएंगे और मशीन से इंडस्ट्रियल में इंडस्ट्रियल लेवल पर काम करवाएंगे लोगों को नौकरिया मिलना ही प पढ़ेंगे एक्सपोर्ट करेंगे इंडिया के बाहर और पैसा कमा के हमारे देश की ग्रोथ में कॉंट्रिब्यूट करेंगे आर यह बात समझ मैं इसलिए स्मॉल इंडस्री डेवलप्मेंट बैंक ऑफ इंडिया में मतलब माइक्रो मतलब सबसे छोटी स्मॉल मीडियम ए और यह लास्ट इयर के प्रिलिम्स एक्जाम में सवाल पूछा था आप लोगों ने लास्ट इयर का प्रिलिम्स 2023 का प्रिलिम्स एवैल्यूट किया है आपको देखने मिलेगा MSME की डेफिनिशन पर ही सवाल आ गया तो यह जो मैं सेशन करा रहा हूं आपको कि आपको एकॉ आपको कवर करता था आउट ओ फिफ्टीन सिक्टीन क्वेशन विच वर आस्ट मेरी जो मैंने पढ़ाया है उनमें से साड़े नौ सवाल आये थे ठीक है अगले साल भी दस के करीब एक्सपेक हम कर रहे हैं आ जाएंगे बेसिकली आइव डिन टीच वाट यूपी एसी आस् इसलिए लोगों का वो सई हो जाता है अब देखो MSME के डेफिनिशन देखो क्या होता है आप अगर एक MSME खोलना चाहते हो तो दो चीज़ें देखनी जरूरी है एक तो आपने कितना इंवेस्ट किया हुए और आपका टर्नोवर कितना है माइकरो-फर्म के लिए अलग होता है मीडियम फर्म के लिए अलग होता है और उसके लाबा स्मॉल फर्म के लिए अलग होता है, सबसे छोटा यूनिट है माइक्रो, उससे बड़ा है मीडियम और सबसे बड़ा है स्मॉल, ऐसे आपको देखने होता है, तो पहला आपका क्राइटीरिया होता है इन्वेस्मेंट कि आपने जो फैक्टरी हो लिए है वहाँ पर प्लांट और मशीन में, मतलब प्लांट इक्विप्मेंट में, मतलब फैक्टरी में कितना पैसा अपनी जेप से लगाया है, how much money have you spent for building the plant and machinery और turnover का मतलब क्या होता है turnover, कितने का समान बेच लेते हो, जैसे मानलो मेरी एक परचून की दुकान है, मैं महीने का 50 लाग का समान बेच देता हूँ उन 50 लाग के समान की cost पड़ती है, मुझे 32 लाग रुपे है 32 लाग रुपीज, तो actually में मेरा profit 18 लाग है, मतलब MRP जिनकी 50 लाग थी, उतने का मैंने समान बेच दिया, उस समान की कोई cost भी तो होगी, 32 लाग cost थी, तो 18 लाग मेरा profit हुआ अब profit और turnover अलग होता है profit में आपको 18 लाग profit दिखा बट turnover है 50 लाग का कितने रुपे का समान तुमने बेचा है तुमारे पास incoming कितनी हुई है money की, कितना पैसा आया है ये देखा जाता है, इसलिए turnover जैसा term एक शब्द important है हमारे लिए अब देखो ज़रा ध्यान से भई investment और turnover का criteria देखा जाता है, सबसे पहले बताऊंगा investment के criteria के फिर से देख लेते हैं, इंडिया के अंदर investment जो है आपका और turnover जो है आपका, ये दो definition use की जाती है, MSME industry को define करने के लिए investments में, plant machine equipment में कितना investment डाला जा रहा है अगर आपकी micro industry है तो it does not exceed 1 करोड आपका investment जो plant और machinery के अंदर किया गया है, एक करोड से जाजा नहों small industry कहलाने के लिए 1 से 10 करोड के बीच में हो, 1 तो 10 करोड के बीच में हो, और medium enterprise कहलाने के लिए 10 तो 50 करोड के बीच में हो, 10 से 50 करोड के बीच में हो, investment investment मतलब आप एक खोल रहे हो, factory खोल रहे हो, उसमें कितना पैसा लगा रहे हो, चाए, loan लेकर चाए, कई से भी, कितना पैसा factory में लगा रहे हो, turnover का मतलब कि कितना तुमने sale किया है, जैसे मैंने example दिया, 50 लाग का आपने समान बेचा, समान की कीमत 32 लाग थी, तो 18 लाग का actually profit हुआ है आपको, बट टोटल कितने का समान बेचा, वो आपका turnover है, if turnover does not exceed 5 करोड, let's say 4 करोड का turnover है, तो micro industry कहा जाएगा, if turnover exceeds 5 करोड, but is not more than 50 करोड, 5 से 50 करोड के बीच में, मान लीज़े, 43 करोड है, तो वो small industry कही जाएगी, and अगर turnover हमारा मान लेते 112 करोड है, तो वो आपका medium enterprise कहा जाएगा, इतने का समान आपने साल में बेच दिया, 112 करोड का समान आपने साल में बेचा है, इतना आपका turnover है, तो आपको medium enterprise कहते हैं, यह जानकारिया आपका, 1 जुलाई 2020 के बाद से, 2020 के बाद से, इंडिया के अंदर आपको देखने मिलेगी, यह criteria था, पहले का criteria आपके लिए exam specific अप नहीं बचा है, there is no point of studying the old criteria, ठीक है अगर आपको exam clear करना है, तो focus preparation करनी पड़ती है, and you have to focus on the important aspects, right, got it, इसलिए पहले क्या criteria था, उससे फरकनी पड़ता, नई criteria को याद कर लो, MSME इंडिया में किस प्रकार काम करती है, यह आपको याद रहेगा, ठीक है, banks और क्या करते हैं, banks का आपने primary function देखा, कि यह current account और savings account open करते हैं, अब यह क्या होता है, bank के अंदर अलग-अलग type के accounts होते हैं, सबसे पहली बात तो, आपको एक balance sheet नाम का term समझाना है, balance sheet का मतलब है, कि आपके पास, कहते हैं यह शब्द थोड़ा कठिन लग सकता है, थोड़ा बुरा लग सकता है, बड़ हैसियत क्या है, औकात क्या है, अगर किसी की पूछ रहे हो कि भही तेरी औकात क्या है, तो आप पूछ रहे हो कि तुमारे पास कितने की संपतियत, कितने का asset है, और कितने की liability है, मतलब कितने की उधारी है, how much asset do you possess, and how much liability do you have, ये balance sheet नाम के accounting record के अंदर एक accounting statement के अंदर दिखाया जाता है, जैसे विजय माल्य जी के पास हो सकता है, 400 करोड की property हो, और 300 करोड का loan हो, तो उनकी हैसियत, असलियत में 100 करोड की हो गई, 400 minus 300, क्योंकि इतना उनके पास actually का asset है, अपने उधार चुका देने के बाद, ठीक है, net worth भी जिसे हम कहते हैं, net worth कहते हैं, इस term को, लिख लो यहां कहीं पर, net worth, कि आपके उस कितने की property है, minus कितना उधार चल गए आपके उपर, अब balance sheet हम बनाते हैं, जैसे मैं अपनी balance sheet बनाओ, जैसे मेरे पास एक car है, वो मेरा एक asset है, मेरे पास मेरा mobile phone है, वो मेरा एक asset है, मेरे पास मेरा land है, जमीन है, वो मेरा asset है, मेरे पास अगर bank में कुछ पैसा deposit में पढ़ा है, मान लेजे 5 लाग रुपे deposit में पढ़ा है, तो वो भी मेरा एसेट है वो भी मेरी संपत्ती है वो भी मेरा अधिकार है वो भी मेरी प्रॉपर्टी है इसलिए उसको एसेट में लिखा जाता है एसेट मतलब पूंजीगत संपत्ती जो आपकी संपत्ती है आपके पास जो आपके पास एसेट है प्रॉपर्टी है जो आपको बेनेफि लोन लिया हुए मैंने और मेरे उपर उधारी बनी हुई है तो वो मेरे लिए liability होगी ये था मेरे मतलब as an individual एक व्यक्ति के हिसाब से क्या आप जानते हैं बैंकों के लिए ये बिल्कुल उल्टा बिल्कुल बदल जाता है एक बैंक के लिए asset क्या होता है आप जा रहे हो बैंक में पैसा जमा करा रहे हो कि ये लो PNB मेरा पैसा समाल के रखो मैं जब वापस लेने होंगा तो दे देना और मुझे जितने जिन में पैसा रखोंगा उतने जिनका interest दे देना पंजाब नेशनल बैंक ने का ठीक है सर लाइए पैसा दीजिए और हम इसे रख लेंगे इनके लिए हमारे डिपॉजिट्स लायाबिलिटी है हमारे लिए डिपॉजिट्स एसेट होते हैं जो पैसा एक तरीके की लायाबिलिटी है बैंक के लिए और लोन एक तरीके के लिए एसेट हैं बैंकों के पास क्यों क्यों कि आप जाते हो बैंकों में पैसा डालते हो बोलते हो अब bank कमा कहां से रहा है, जिसको loan दिया है उससे कमा रहा है, उससे मान लीज़े 9% interest कमा रहा है, आपको 5% interest दे रहा है, जो बीच का 4% है वो bank का commission है, bank का spread है, bank जो पैसा कमा रहा है, अपनी salary दे रहा है, staff की, अपने internet का खर्चा, lighting का खर्चा, ये सब आपको देखने मिलता है तो bank के लिए कहानी थोड़ी बदल जाती है, asset उनके loan होते हैं, और liability उनके deposit होते हैं, asset क्यों है, bank को पैसे कमाने का मौका मिल रहा है, interest कमाने का मौका, जो हम किस्त भरते हैं, bank के पास जाता है, तो bank की income है, इसलिए bank के लिए वो asset है, और deposit liability इसलिए क्योंकि जंता कभी भी आ सकती है अपना पैसा वापस मांगने के लिए, अच्छा, अब इसमें भी मैंने आपको बता दिया, loans को liability कहते हैं, liability भी यह दो तरीके की हैं, liability या इन deposits को भी आप दो तरीके से देख सकते हो, एक होता है बेटा, short term nature का, और एक होता है long term nature का, short term nature का दो पार्ट में बटा ह हो है, एक है savings account और एक है current account, अचा current account आप में से कुछ लोगों ने खुलवाया है, जरूरी नहीं है, सब लोग खुलवाएंगे, savings account हम सब का होता है, जिसमें salary आती है, जिसमें आप पैसा जोडते हो ना, उसे आप savings account कहते हो, savings account के अंदर आपको देखने मिलता है, आप हर सा में इसले कह रहा हूँ कि जब मन किया आपने पैसा निकाल लिया, जब मन किया आपने पैसा डाल दिया, पर businessmen, जो की regular business कर रहे हैं, जिनको दिन में कितनी ही बार पैसा निकालना और डालना पड़ता होगा, उन लोगो कौन सा account खूलना पड़ता है, वो खूलना पड़ता ह कौन सा कौन सा कौन सा भूलो मत करेंट अकाउंट करेंट अकाउंट विच इस एनदर शॉर्ट टर्म अकाउंट ठीक है भई करेंट अकाउंट एक और शॉर्ट टर्म अकाउंट का एक्जामपल है जब आप करेंट अकाउंट की बात करते हैं तब आपको देखने मिलेगा, बिजनेसमें इस अकाउंट को उपन कराते हैं, जिनका regular incoming and outgoing of money होता है, आगे चले, लॉंग टर्म निचर में, अब आपके दादा दादी, नाना नानी बूड़े हो गए, थोड़ा बहुत, जिन्दगी में उनके पास पैसा इखटा हुआ है, 20-25 लाग रुपे, वो अपने बुढ़ापे को secure करना चाते हो, चाते हैं हर महीने उनके account में कुछ पैसा आता रहे, with interest, तो वो क्या कर सकते हैं, fixed deposit करा सकते हैं, जिस पर हर महीने ब्याज मिलता है, हर तीन महीने, हर छे महीने, हर साल का ब्याज ले सकते हो, इसे कहते हैं, fixed deposit, FD करा देना, ये term तुमने सुना ही होगा, इसमें कुछ time period के लिए आपका deposit fix हो जाता है, जिसे आप तोड़वा नहीं सकते हैं, जिसे आप वापस नहीं ले सकते हैं, वो पूरा होने के बाद आपको interest मिलेगा, हो सकता है हर महीने regular interest मिले, हो सकता है आपको, हर तीन महीने में, हर छे महीने में, हर साल में रेगुलर इंटरेस्ट मिले, ठीक है नहीं इसे FD कहते है, FD और RD में फरक यह है कि FD में आप एक साथ पैसा डालते हो जैसे 20 लाग रुप एक साथ डाल दिया अगले महीने से आपको उस पर इंटरेस्ट मिलना शुरू हो जाएगा, अब यह RD किस मुर्गी का नाम है RD है recurring deposit, अगर एक अंग्रेजी का शब्द आप dictionary में खोल के देते हो, recurring का मतलब क्या है, if you look into the dictionary and find what is the meaning of recurring, recurring का मतलब है बार बार occur होने वाला, जो बार बार आता है जो बार बार होता है, वो है recurring अब देखो, तुमारी नई नई जॉब लगी है, ठीक है न, पहले तो बधाई ले लो मेरे से उसमें तुम चाहते हो कि तुम 50,000 की नौकरी लगी है तुमारी हर महीने कुछ पैसा जोड़ो, ताकि बुढ़ापे में तुमारे पास अच्छा खासा पैसा ही खट्टा हो जाए तुमने कहा हर महीने तुम 50,000 की सैलरी में से 10,000 जोड़ोगे और जैसे तुमारी age 60 हो जाए, तो मैं वो पैसा मिल जाए, करोड़ों में मिलेगा interest लग कर, compound interest लग कर, तो जब तुम हर महीने थोड़ा-थोड़ा पैसा किस्तों में जोड़ रहे हो, जोड़ रहे हो, EMI लोन देने पर होती है, यहाँ में पैसा जोड़ रहे हो, इसे recurring deposit कहते हैं, यह दूसरे तरीके का long term deposit है, तो बिटा, short term और long term का दोनों का deposit available है, short term वाले deposit को net demand liability कहते हैं, liability क्यों, क्योंकि आपको मैंने बताए था, कि जो आपके deposit है bankों में वो liability है, demand liability की मतलब जब मानोगे आपको पैसा वापस मिल जाएगा, आप मांग रहे हो, bank मेरा पैसा वापस दे, चेक लगा रहे हो, चेक आपका bank honor कर देगा, ATM से card डाल के निकाल रहे हो पैसा, या UPI phone पे भीम के माध्यम से, आप किसी को Google पे phone पे paytm, UPI कर रहे हो, आपने जब मांगा पैसा, bank ने आपको दे दिया, कोई bank ने yes, no, चूच अपाड करी, नहीं किया न, bank gave your money outrightly to you, without even bickering with you, outrightly it gave your money, it's your money, you are getting it back, you have the right to take it back, you have the right, when you demand the money, you can get it, but in recurring deposit, in FD, ऐसा नहीं होता, आपने कुछ साल के लिए fix करा लिया है, तो उतने साल के लिए fix रहेगा, और पहले अगर पैसा लेना चाहते हो वापस, आपका पैसा कटेगा, आपने जो मानलो 20 लाग रुपे जमा कराए, आप वापस लेना चाहते हो कि मेरे को जरूवत है, 19 लाग वापस देंगे, एक लाग का पैनल्टी लगा देंगे, क्यों किया तुमने ये सब, बैंक का टाइम बरबाद किया, बैंक तो चार्ज करेगा ना पैनल्टी, कुछ केसे में पैनल्टी बुढ़े लोगों के लिए, जैसे एजेड लोगों के लिए नहीं होती है, नौर्मली पैनल्टी होती है, तो ये कोई बच्चा आके मत कहना कि सर हमारे दादा दादी ने तो तुड़वाय था, उनको तो कोई पैनल्टी नहीं देनी पड़ी, कुछ केसे में होती है, कुछ केसे में और नहीं होती, इसीलिए, फिक्स देपॉदिट और रीकरिंग डेपॉदिट, जैसे दो अलग-अलग तर्म हमें देखने मिलते हैं, जो की टाइम से जुड़े ह हैं, इनको कहा जाता है, जी, time liability, क्या कहा जाता है, they are called the time liability, my dear students, net demand and time liability is the term which is used to denote both of them, क्या, net demand, net demand and time liability, this is the terminology, जो की इन दोनों को denote करता है, इसके अंदर savings, इसके अंदर current, इसके अंदर FD, इसके अंदर RD, सब आ जाते हैं, demand liability, savings current, time liability, FDRD, और net का मतलब है, कितना पैसा तुमने डाला है और कितना पैसा निकाल लिया है, उसका difference, तो बैंकों के पास हमारा जो पैसा deposited है, वो NDTL कहा जाता है, और बैंक जो है, हमारे NDTL का, net demand and time liability का, क्या सारा पैसा loan में डालते हैं, मतब मान लीजे, हम सब लोग मिलकर एक महीने में 100 करोड जमा करा रहे हैं, बैंक के अंदर, 100 करोड रुपीस हमने deposit करे हैं, हमने जमा करा हैं, बैंक के अंदर, तो क्या सारा पैसा bank loan पे घुमा सकता है, नहीं, हम जैसी है, के मैं आपको हमारा photo दिखा रहो, and this is a bank, हम सब ने मिलके 100 करोड रुपे डाले, NDTL के, अब bank जो है, उसमें से कुछ पैसा bank को SLR के लिए रखना होगा, और कुछ पैसा CRR के लिए रखना होगा, और उसके बाद जो बचा, वो पैसा, हम बाकी लोगों को, जिनको loan की जरू इसका topic पहले पढ़ रहे हैं, और, ऐसे banking के अलग-अलग topics हम पढ़ेंगे आज की class में, आज की lecture के अंदर, so, let us start with today's class, NBFC, non-banking finance company, एक ऐसी company, जो finance provide करती है, बड़ बैंक नहीं है, उसको non-banking finance company कहा जाता है, क्या बोलाएक, ऐसी company, जो की finance provide करती है, but it is not a bank, ऐसी कई सारी companies हैं इंडिया में, बजाज finance, मथूट गोल नोन, पेटियम, right, a lot of such companies are there in India, यह वो companies by definition, जो की registered है, Companies Act 1956 के तहत, बैंक होता, तो Banking Regulation Act के तहत बनाए जाता, यह company है, Companies Act 1956 के तहत बनाए जाई गई, यह बात याद रखेगा, और क्यूंकि Companies Act 1956 के provisions के तहत बनाए गई है, अब तो कहना कि नया Companies Act आ गया है, अगर अभी कोई NBFC बनती है, तो नया Act के तहत बनेगी, बस यह फरक्या है, और कुछ नहीं है, confuse मत होना, इनका काम क्या है, इनका क्या है, they are also in the business of giving loans and advances, they even acquire shares, stock, bonds, debentures and government securities, which are issued by government or any local body, मतलब, share खरीदने बेचने का काम, bonds खरीदने बेचने का काम, यह सारे काम, यह organization करती है, next है आपका, यह leasing, कोई चीज उधार पे देनी है, उधार पे खरीदना चाते हैं, जैसे बजाज finance, आपको lease पे चीज़ें बेच सकती है, higher purchase, higher purchase भी, कि आप कोई चीज हाईर कर रहे हो, आप किसी चीज़ को उधार पे ले रहे हो, उधार पे खरीद रहे हो, insurance का business, जी हा, NBSC, insurance के business में भी involved है, and chit fund, 21 दिन में, पैसा double, ऐसे type के business, जो chit fund होते हैं, chit fund और MLM में बहुत फर्क है, multi-level marketing companies में बहुत फर्क है, chit fund वो fund होते हैं, जिसमें collectively जनता का पैसा जोड़ा जाता है, collective instruments के तहट पैसा जनता का जोड़ा जाता है, और उस पैसे को ultimately, ये यूज़ करते हैं, chit fund basically, जिसे committee सुनाओगा, committee word सुनाओगा आपने, committee डाली गई है, committee है, इसका मतलब है कि लोगों ने पैसा जोड़ा है, और लोगों का पैसा जोड़ कर, invest किया रारा है, कहीं पर साथ मिला कर, वो chit fund का एक example है, जैसे हजार लोगों के पैसे को जोड़ा, उसे invest किया, किसी company के shares में, एक तरीके का chit fund का example है, एक किसी company के अंदर invest किया, it is an example of a chit fund, you understand now, इस तरीके से दोस्तों, NBFCs, non-banking finance companies, इंडिया में काम करती है, अलग-अलग group में, अलग-अलग businesses में, अब NBFCs, यह कोई bank तो है नहीं, इनका, अगर definition देखेंगे, they are not working as an agriculture, अगरिकल्चर के लिए काम नहीं करती है, नहीं इंडस्ट्री के लिए काम करती है, यह basically, एक सतंत्र banking company है, जो bank की तरह पैसे, लेन देन करने का काम करती है, जो bank की तरह पैसे, लेन देन करने का काम करती है, नव, निधी schemes और chit fund काफी similar होते हैं, बच्चा पूछ रहा है, निधी funds जो होते हैं, वो काफी similar होते हैं, कि in fact, निधी company भी कहते हैं, ऐसे chit funds को, chit funds को न, निधी company भी कहते हैं बेटा, यह आद बहुत ध्यान रखेगा, sir, are MLM illegal, देखो यार, MLM, multi-level marketing companies, वो collective investment fund की तरह काम करती है, scheme है, जहां पर company के पास revenue का source, सिर्फ customer जोड़ना, सिर्फ member जोड़ना है, तो वो fraud है, वैसी multi-level marketing company fraud है, ओके, यह बात याद रखने हैं, चलिए, आगे चलें, तो non-banking finance company होती हैं, सब्सक्राइब की दरुवत क्या हैं, आपको non-banking finance companies भी open करनी पड़ेंगी, ताकि customer तक उसकी हर आखरी जरुवत पूरी हो सके, जो कि banks के दौरा, obviously इतने बड़े scale पर कर पाना, असंभव है, बड़ा मुशिकिल है, यह बात याद रखिएगा, ओल्राइट, clear है, ओके, moving ahead, NBFCs, they provide lot of services, a lot of services, customers को, चाहे वो शहर में हो, चाहे अर्बन एरियास में हो, जैसे example दो, गोल्ड गिर्वी रखो, लोन ले जाओ, घर खरीदना है, लोन ले जाओ, बाइक खरीदनी है, लोन ले जाओ, आइफोन खरीदना है, फिर उस पर टिक टॉक बनाएंगे, लोन ले जाओ, इनी पर्पर्पर्ज यू वांट तो फुल्फिल, I am not judging, NBFCs can provide you finance, just remember that, इनकी कोई as such, clear-cut, role and responsibility नहीं कि, बस यही करते हैं, पैसा तो provide करते हैं, पर banking activities के इलावा, आपको जो भी जरूवत है, आप से आपकी savings लेकर, invest करने का काम, यह दोनों कर सकते हैं, invest करने का काम, यह दोनों कर सकते हैं, NBFCs और commercial banks के बीच का फर्क क्या है, एक NBFC और एक bank का फर्क यह है, bank में तुम savings account खुलवा सकते हो, businessman हो, व्यापारी हो, तो current account खुलवा सकते हो, यहाँ पर कुछ भी नहीं खुलवा सकते हैं, यहाँ पर कुछ भी नहीं खुलवा सकते, savings account, current account, I'm sorry, you cannot get it open, पहली बात तो, पर अभी तो आपने बोला, deposit कराया जा सकता है पैसा, long term money, demand deposit नहीं, time deposit, 10 साल, 15 साल के लिए, जमा कराया जा सकता है, यह बात ज्यान रखे, long term money, इसमें जमा कराया जा सकता है, प्लीज मेंबर याद रखेगा, दूसरी बात, NBFC आपके, सरकार के, current payment system का, पार्ट नहीं है, current payment system का, पार्ट नहीं है, जिनके तुरू आपको, पैसा मिलता है, assistance financial payment मिलती है, जैसे for example, जो पे टियम पेमेंट बैंक है, उसको पेमेंट बैंक जैसा license मिला है, जो इधर से पैसा उधर डालने में help कर, एक जगे से दूसरी जगे पैसा डालने में help करता है, रेमिटेंस प्रोवाइड करता है, वो आपका payment and settlement system का पार्ट है, वहाँ पे वो debit card भी issue कर सकते हैं, बट NBFC आपको payment दिलाने के लिए नहीं है, आपका payment transfer करने के लिए नहीं है, जिनको पैसे की जरूवत है, पैसे की आवश्यक्ता है, ठीक है ना, उनके लिए दोस्तों, जिनको पैसे की आवश्यक्ता है, उनके assistance प्रोवाइड करते हैं, फिनाइंचल असिस्टेंज, आगे चले, NBFCs cannot issue checkbooks, obviously, बिकाज ये long term lending करते हैं, और आपसे पैसा भी long term में लेते हैं, ये बात यहान रखेगा, next point, जो हमारे लिए important है, कि RBI के दौरा, DICGC नाम की एक organization है, देखो, हमारे देश में, हमारे देश में, कई सारे bank fail हुए हैं, US के अंदर कई सारे bank fail हो रहे हैं, आम जनता का क्या, जो पैसा जमा कराती है बैंकों में, well, DICGC नाम की एक company, इंडिया में है, जो की deposit insurance credit guarantee corporation, deposit insurance, credit guarantee corporation, ये organization, DICGC, ये organization, आपका अगर पाँच लाख रुपे तक किसी, प्राइवेट बैंक में deposited है, तो आपके उस पाँच लाख रुपे तक के amount को, ये उस पाँच लाख रुपे तक के amount को, insure करती है, amount up to rupees 5 lakh rupees, are insured by DICGC, deposit insurance credit guarantee corporation, ये बात ध्यान रखिएगा, इतना पैसा इनके द्वारा insure किया जाते है, कि अगर bank डूबा, तो ये organization हमें दिलाएगी, बटिस organization की खुद की responsibility क्या है, ये RBI के तहत आती है, deposit insurance, credit guarantee corporation, की मासूम जनता का जो पैसा, deposited है bank को में, उसको protect करें, एक तरीके से insurance का काम करें, deposit insurance facility कहा जाता है, अब ये bankों में, दिया जाता है, पांच लाग रुपे तक जमा किया, private bankों में ते को सरकारी bank होगा, तो सरकार तो आपका पाई पाई लोटा देगी, अगर bank की हालत खराब भी होई थो, government basically funding provide करेगी, government basically funding provide करेगी, ये बात याद रखिएगा, government will be funding, will be providing the funds, अब ऐसे case के अंदर, जब government funding provide करेगी, ऐसे case के अंदर, government basically आपको protect कर रही है, DICGC के थुरू, सर मेरे पास 20 लाग रुपे पढ़ा है, मेरे bank account में, बेटा 5 ही मिलेगा, कुछ बच्चे सोचने लगेंगे, सर हमारे पास तो सिर्फ 2 लाग पढ़ा है, तो क्या हमको भी 5 मिलेगा, नई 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 जितना पैसा तुमारा जमा है, बैंक अकाउंट में, और बैंक हो गया डूब, उतना ही पैसा तुमें मिलेगा, जितना तुमारा जमा था, इस लाइक अन इंचोरेंस, आपको प्रोटेक्ट करने के लिए है जी, इसका मिश्यू सोडी न करोगे, अब आपको डिफरेंस समझ आया, पहली बात तो कि, बैंक्स को ये फैसिलिटी मिलती है, NBFC इसको नहीं मिलती, डिपॉजिट इंचोरेंस फैसिलिटी, इट इस नॉट अवेलेबर, और ये क्वेश्चिन बहुत बढ़िया बन जाएगा, प्लीज रिमेंबर दाट, आगे चले, सरिये सिर्फ प्राइवेट बैंक के लिए, अरे भाया, सरकार की तो एक्स्प्लिसिट गैरेंटी तुमारे पास है न, कि जिसका कोई नहीं उसकी सरकार है यारो, प्रोटेक्ट करेगी सरकार तुमें यारो, सरकार की टेंशन काई ले रहे हो, प्राइवेट बैंकों में जरूवत होती है, कभी लेके भाग दे पैसा कोई डूब गया बैंक, क्या करोगे, हमारा पैसा तो बरबाद हो गया, उनके लिए होता है न, आर बी आई और डी आई सी डी सी के दारा, एन बी एफसी में जमा कराए गया, डी पॉइट गैरेंटीड नहीं होता है, रिमेंबर दाट, नेक्स पॉइंट, सर और क्या रेगुलेशन है, सर अच्छा लग रहा है पढ़के, और बताओ रूल्स और रेगुलेशन, आर बी आई कहता है, एन बी एफसी फोलने के लिए पहले, प्रुडेंशल का मतलब अरे विश्वास के लिए, किसी की सिक्क्यूर्टी को बढ़ावा देने के लिए, कुछ रूल्स और रेगुलेशन, अरे मतलब एन बी एफसी खोलते टाइम, आप कितना पैसा खुद की जेप से, क्यापिटल के तौर पर इंवेस्ट करोगे, वो टर्म्ज और कंडिशन्स, वो टर्म्ज और कंडिशन्स, रिमेंबर दाट, वो टर्म्ज और कंडिशन्स, ओके, ये बात भी ठीक है, पच्चा सवाल पूछ रहे हैं सर, क्या एन बी एफसी ज, रिजर्व रेश्यो मेंटेन करते हैं, CLR, SLR, और ये बहुत प्यारा खवाल बनेगा भी, और जिसका जवाब है, NO and a big NO, because these are only for banks, NO CLR, NO CRR, NO SLR, ठीक है यार, चलो यार, RBI, registration के प्रोविजन मनाता है, प्रोडिंशन रेगुलेशन, कि जैसे NBFC खोलने के लिए, कुछ terms and conditions, RBI ने set करें, जो time to time, RBI change करता रहता है, RBI time to time, change करता रहता है, तो अगर time to time, change करता रहता है RBI, ऐसे किसी case में, आपको देखने मिलेगा, उस situation के अंदर, RBI latest rules regulations, NBFC के उपर, surveillance बनाए रखने के लिए, निगरानी बनाए रखने के लिए, ऐसा करता है, RBI चाहे तो, NBFC के offices में जाके, छापप भी मार सकता है, on-site and off-site regulation, provide करता है, in fact, NBFC अगर काम सही से, नहीं कर रहे हो, deposit acceptance में, कोई fraud हो, कोई corruption हो, कोई ब्रष्टा चार हो, तो directions भी issue कर सकता है, in fact, punish भी कर सकता है, जिसमें NBFC का सबसे पहले, तो license और registration कैंसल किया जाएगा, बोला जाएगा, कि आप और पैसा loan में नहीं दे सकते, और और पैसा deposit के तौर पे नहीं ले सकते, in fact, NBFC को कुछ extreme cases में, wind up भी करवाए जा सकता है, बंद भी करवाए जा सकता है, कुछ बिल्कुल extreme cases के अंदर, कुछ बिल्कुल extreme cases के अंदर, ओके, ये बात याद रखेगा, in certain extreme cases, moving further, आगे चले, 2021 में न, RBI ने कुछ guidelines निकाली थी, RBI ने NBFC की classification में बदलाव किया, RBI ने कहा, अब हम NBFC को, type of business नहीं, scale based तरीके से देखेंगे, business तुम कोई सा भी करता हो, अब मेरे शब्दों पर थोड़ी मेरे को माफी दीजेगा, बट इससे आप बहतर समझ पाएंगे, हम NBFC को आउकात के हिसाब से judge करेंगे, pardon my language, बट इससे आप थोड़ा बहतर तरीके से judge कर पाएंगे, समझ पाएंगे topic को, कि पहले होता था कि NBFC किस type का business करता था, अब होगा कि कितनी आउकात है, इस हिसाब से classify किया जाएगा, जिसको हम English में कहते हैं Scale Based, Scale Based, कितना Scale किस level पर काम कर रहे हो, जिससे जो ज़्यादा Scale पर काम कर रहे है, एक बात बताओ, खुद ही सोचो, ऐसी NBFC जो बड़े Scale पर काम कर रहे हैं, उसको ज़्यादा protection नहीं चाहिए, और जो NBFC छोटे Scale पर काम कर रहे हैं, उसको ठीक छोड़ दो शान्ती से, अपने जिंदगी जीने तो, छोटी NBFC है, बड़ा बनने की कोशिश कर रहे हैं, but some organization which is very big, you know, that has to be, in my opinion, protected at any cost. बच्चा कह रहे हैं सर्देसी एक्जामपल, अच्छे समझ आता है, आता तो है, पर एक टीचर की गरिमा के पक्ष में नहीं है ना, और UPSC टीचर की खासतोर प्यकर में और किसी सरकारी एक्जाम का होता, तो जै महाकाल, जै यह, चिलाता तुमारे आगे, तुम भी कहते हैं, वा गया टीचर है, तो इसी चीज से मज़ा आता है, छलो शानती से पढ़ो, चब चाब को, यह स्केल बेस्ट रेगुलेशन, फर्स्ट ऑक्टूबर टूथाउजन ट्वेंटी बन में, इंट्रडूस किया RBI ने, नॉट्रिफिकेशन के तुरू, बट 2022 के अंदर, इसको 2022 के अंदर, इसको SBR framework में initiate कर दिया, एक साल दिया था, कि 365 दिन है, कर लो जो करना है, एक साल दिया था, एक October से लागू हो गया, मतलब आपको यह बता रहो मैं, 22nd October 2021, को यह provisions आए, अब बोला एक साल में इनको introduce कर देंगे, एक October 2022 को यह इंडिया में implement हुए, और आज SBR framework इंडिया में introduce हो चुका है, पहले क्या categorization होता था, पहले old framework ऐसा था, कि NBFC जो RBI के साथ registered है न, उनको categorize किया रहता था, कि किस तरीके के वो उधार देते हैं, किन लोगों को वो उधार देते हैं, क्या वो systematically important non-deposit holding company, या non-banking finance institution है या नहीं है, अब आप कहोगे सर, systematically important क्या होता है, देखो systematically important मतलब जो system के लिए important हो, कि अगर कोई NBFC fraud हो गई, fraud किया उसने, या NBFC की financial condition poor हो गई, तो ऐसे case के अंदर हमारा पूरा banking system, हमारा पूरा NBFC का system मिल जाएगा, जिनको हम कहते हैं, too big to fail, too big to fail, TBTF, कि ऐसा जैसे SBI TBTF है, बैंक है, जो TBTF है, HDFC TBTF है, अगर इसको कुछ हुआ, तो पूरे banking system का में, जल जल आ जाएगा, तूफान आ जाएगा, ठीक है ना, बवंडर आ जाएगा, बवंडर, ओके, so we have to protect them, and not let them fail, that is why government, is there to protect it, in fact, इनके लिए कुछ और regulation, इनको ना, इतना capital रखना पड़ता है, इतना risk weighted asset, रखना पड़ता है, मतलब, इनको इतना पैसा, अलग से रखना पड़ता है, कि सोची ना होगी, जिसका मतलब यह है, कि as a normal bank, जितना वो loan दे रहे हैं, और वो risky लोगों को loan दे रहे हैं, उतना उन्हें capital, separate रखना पड़ता है, उतना उन्हें capital, separate रखना पड़ता है, क्या पता सामने वाली पार्टी चुका है या ना चुका है, आपके पास पैसा तो होना ही चाहिए, who knows सामने वाली पार्टी पैसा चुका है कि ना चुका है, अपने आपको risk से बचाओ, पहले से कुछ पैसा अपने पास रखो, ठीक है ना, या आपका non-banking finance companies के लिए उसूल है, banks के लिए उसूल है, कि अपने पास capital में पैसा जोड के रखो, अपने पास capital में पैसा जोड के रखो, अब ये बात समझ लीजिए, कि तो systematically important है, वो NBFC इस प्रकार है, कि अगर वो डूबे, तो हमारे देश में बहुत बड़ी problem, बहुत बड़ी problem हो जाएगी, इसलिए we have to protect them at any cost, मैं बार-बार इसी बात को इसलिए repeat कर रहा हूँ, we have to protect them at any cost, अब सरकार ने ऐसा क्या किया है, सरकार ने इनको multiple categories में डाल दिया, पहले नया वाला system समझाऊँगा, अब जड़ा देखो, यह समझो कि scale-based regulation, scale-based framework क्या है, यहाँ पर आप scale देख रहे हो, scale का मतलब है, level देख रहे हो, level 1, level 2, level 3, level 4, यह रो लाल कलर का level है, this layer is actually empty, top layer is actually empty, मतलब यहाँ पर कोई organization फिलाल नहीं है, यहाँ पर वो organization होगी, जो कि सबसे ज़्यादा important होगी, हमारे देश के current system के हिसाब से, an organization which is very helpful, which is important for our current Indian NBFC system, इन पर सबसे ज़्यादा rules, regulation, terms and conditions होगे, फिर उसके नीचे है upper layer, जिस पर NBFC जो आपका upper layer, second most important वाली, 25 से 30 NBFC इस category में हम रखेंगे, यहाँ पर हम bank की तरह, second वाला जो है न, इसमें हम एक bank की तरह rules and regulations create करेंगे, कि जैसे bank को डूबने से बचाते हैं, इनको भी डूबने से बचाएंगे, ठीक है जी, third, third जो category है, उसमें थोड़ा relax हो जाता है, बट यहाँ पर आपको देखने मिलता है, कि NBFC मिडल लेयर की आती हैं, कई सारी NBFC जो की, obviously important तो हैं हमारे system में, बट उतनी जादा important नहीं है, and fourth जो है आपका base layer, base layer का मतलब है, कि वो NBFC जिनका capital एक हजार करोड से कम हो, एक हजार करोड से कम हो, इसमें सबसे basic NBFC आती है, सबसे basic NBFC, non-banking finance companies आती है, तो base layer पर मैंने बताया, कम से कम हजार करोड का, सबसे कम regulatory intervention होता है, क्योंकि छोटा capital size है, अभी ज़्यादा बड़ी बनी नहीं है, middle layer में 1000 करोड से ज़्यादा का है, इनका size बढ़ने लगता है, इसलिए इनके उपर ज़्यादा strict terms and conditions लगाई जाती है, ये बात याद रखनी है, ताकि क्या है ना कि NBFC के अंदर अगर कोई भी financial crisis आती है, तो उसे हम बचा सके, रोख सके, प्रोटेक्ट कर सके, NBFC के अंदर अगर कोई भी financial crisis आती है, तो हम उसे बचा सके, रोख सके और control कर सके, ये बात याद रखिएगा, next important बात आपकी ये है, third category है, upper layer, these are most most important, इनको specially इस तरीके से classify RBI करता है, जिनको banks की तरह, same rules and regulations, map done मानने पड़ते हैं, तो इस आर वेरी risky, top 10 NBFC हमारे देश की, अपने deposit size या asset size के साब से, जो उन्होंने पैसा लोगों को deposit के तौर पर दिया हुए, loan दिया हुए, उसके हिसाब से, ये upper layer category में आएंगे, RBI basically हमारे देश के top 50 NBFC को देखेगा, कि उनके उपर कितना risk है, उनमें से सबसे important NBFC को, अपने direct supervision में, upper layer के अंदर रख देगा, ये बात याद रखेगा, एक बार कोई organization, upper layer में आई, चाहे बाद में जाके, उसके deposits कम भी हो जाएं, तब भी वो 5 साल तक, upper layer में रहेगी ही, रहेगी ही, रहेगी, ताकि RBI ensure कर सके, कि वो NBFC fail ना हो, ये बात याद रखेगा, तो ये आपका, किसके उपर applicable है, RBI के दौरा regulated, NBFC के उपर applicable है, नेक्स्ट है आपका, top layer, NBFC TL, यहाँ पर there is no organization, currently within this framework, अभी फिलाल कोई organization नहीं है, top layer के अंदर, RBI यहाँ पर identify करता है, कि कौन से सबसे important institution है, जिसको हम देश का सबसे important institution मान सकते हैं, यहाँ पर RBI ही special conditions बनाता है, extremely high capital is there, बहुत ज्यादा capital की requirement है, ठीक है ना, उसके इलावा दोस्तों, सबसे बड़ी problem यह है, कि एक बार categorization किया, RBI को उसके ओपर super jurisdiction लाना पड़ेगा, RBI may not categorize any entity in the top layer, as it does not perceive any systemic risk, with respect to NBFCs in the upper layer, जो आपने NBFC upper layer वाली देखी दी, उनमें से कोई भी ऐसी NBFC नहीं देखने मिली, जो पूरे system के लिए risk पैदा कर सकती है, तो basically अभी बाकी सारी NBFCs, NBFC upper layer में रखी है, NBFC top layer में फिलाल कोई NBFC नहीं रखी है, in future it might be possible, कि RBI categorize करे, RBI के हाथ में RBI definitely categorize कर सकती है, जरूरत के हिसाब से, किस NBFC को किस layer में रखेंगे, अभी फिलाल RBI के द्वारा categorize नहीं किया गया है, प्लीज इस बात को याद रखेगा, इस नॉट बिंग categorized by the RBI, आगे चलें, तो आपने अब new definition समझ ली, कुछ ऐसी NBFC देखेंगे, RBI के साथ registered नहीं होती है, और एक बच्चा सवाल भी पूछा था, कि सर, IRDAI और National Housing Bank, NHB, इनके द्वारा, जो NBFCs, non-banking finance companies, इनके तहट आती है, जो insurance का काम करती है, जो house funding का घर बनाने के लिए, loan का का काम करती है, सर, क्या वो भी RBI के पर परवियू में आती है, no, certain businesses are not involved in providing financial activities, but do not obtain a registration from RBI, वो आपका पैसा एकटा करने का deposit and loan का का काम तो करते हैं, बट RBI के साथ registered नहीं होते, insurance companies, एक example है, housing finance companies, एक example है, stock broker भी तो पैसे के lane देन का काम करते हैं, या जो भी companies, collective investment schemes, chit fund वगएरा, निधी company वगएरा बना रही है, क्योंकि उनके उपर SEBI और Ministry of Company Affairs, या corporate affairs का regulation होता है, तो RBI के direct supervision या regulation में नहीं आती है, ये बात याद रखेगा, they are not within the definition of RBI, ये आपको मैंने बात समझा दी, अब old एक बार categorization देख लेते हैं, पहले के time पे न, NBFC को अलग-अलग type of business के साब से बताते थे, पांच type of business यहाँ देखने मिलेंगे, और पांच यहाँ पर, total 10 categorization पहले होता था, जिसमें asset finance company, तुम्हें गाड़ी खरीदने हैं, एक्टर खरीदना है, लो जी यह तुम्हें मदद करेंगे, तो यह asset finance company example है, NBFC के, पहले investment company होती थी, जो आपके बदले किसी company के shares, आपके बदले किसी company के securities acquire करती थी, फ़र थी आपकी loan companies, जो loan and advances देने का काम करती थी, बट वो asset खरीदने के लिए specifically नहीं, हर चीज़ के लिए loan दे रही है, किसी को personal loan भी चाहिए, education funding भी चाहिए, सब मिलता था, इनके बीच में बहुत minor difference होता था, और आज यह available नहीं है, आज यह खतम हो चुकी है, तो हम बस इनको बड़ा-बड़ा के फटा-फट देख रहे हैं, हम इनके ज़्यादा रुक नहीं रहे हैं, fixate नहीं हो रहे हैं, और था है आपका infrastructure finance companies, नाम से समझ आ रहे हैं, infrastructure के लिए पैसे की जरुवत है, पूरी करती infrastructure finance company, next है आपका, systematically important core investment company, ऐसी investment company, जो की shares और securities खरीदने बेचने का काम करती है, but these are systematically important, अगर इनको कुछ हुआ तो पूरा system हिल जाएगा, और पूरा banking, non-banking, finance companies का system चेंज हुआ हिल गया तो, बहुत ददा problem create होंगी, तो यह systematically important core investment company है, it deals with investment in equity shares, preference shares, debt, और loans of group companies, जैसे for example, Reliance के अंदर बहुत सारी छोटी छोटी company आती है, Reliance के लिए shares खरीदना, shares hold करके रखना, preference shares, equity shares, debt या loan instrument hold करके रखना, अलग अलग companies का जिनको group companies कहते हैं, Reliance Geo, Reliance की एक group company है, Geo Cinema जिस पर तुम IPL देख रहे हैं, वो एक group company है, Reliance के education institution भी है, petroleum companies भी है, बहुत कुछ है, उनके बिहाफ पर investment सम्हालना, इसका काम होगा, इतनी बाद बहुत याद रखेगा, ये core investment company के example दिये मैंने आपको, इन्फरास्ट्रक्ट्टर डेट फंड आई डी एफ इन्फरास्ट्रक्टर डेट फंड आई डी एफ ये लॉंग टर्म डेट लंबे समय के लिए, बीस साल, तीस साल, पैंतिस साल, पच्चिस साल प्रोवाइड करते से, जैसे IELFS नाम की infrastructure, leasing and financial services company नाम की एक organization भी ये बड़ी famous इंडिया में है, दूसरा है micro finance institution, वो organization जो की है तो MBFC, पर वो बड़े बड़े व्यापारियों को लोन ना देकर, छोटी छोटी जरुवतों के लिए लोन दे रही है, education लोन, किसी को सिलाई machine खरीदनी है, उसके लिए लोन, किसी को अपनी ready खोलनी है, दुकान खोलनी है, उसके लिए लोन, मतुब small requirements के लिए, यह बात याद रखिएगा, small requirements के लिए, उन companies को micro finance institutions कहते हैं, अभी तो बंधन bank बन गया, पर बंधन group कुछ समय पहले था, कि NBFC के तोर पे काम करता था, मुद्रा नहीं है, इसके example, मुद्रा governments की में, वो development finance institution है, ठीक है, यह बात याद रखिएगा, नहीं बेटा, IRDAI, NHB अलग categorization है, वो RBI के इस categorization में क्यों आएंगे, आठवा classification अब मैं बताने जारू, non-banking finance company factor services, देखो, finance के अंदर factor services मतलब, कोई middleman, बिचौरिये की तरह आप काम कर रहे हो, factoring service प्रोवाइड गर रहे हो, बिचौलिये की तरह काम कर रहे हो, factoring एक agreement होता है, जहाँ पर कोई भी individual, कोई भी company, अपने bill of exchange, bill of exchange, बेच देती है, transfer कर देती है, जिससे अपने short term funding requirement पूरी हो, मतलब, bill of exchange खरीदने बेचने का काम, मतलब, trade credit प्रोवाइड करने का काम, मतलब, व्यापार के अंदर पैसा दिलवाने का काम, वो NBFC factor करते है, factoring service का मतलब है, जैसे आपको यादर discounting of bill of exchange बताये था, मैंने previous classes में, वो discounting की process को factoring service भी कहते हैं, डिसकाउंटिंग की process को factoring service भी कहते हैं, factoring service, finance के अदर, factoring services होती है, जहाँ पर business को short term finance requirement, short term liquidity, दिलवाई जाती है, पूरी करवाई जाती है, short term requirements पूरी कराई जाती है, जहाँ पर non banking finance companies discount कराके, उनक से पैसा इखटा किया जाता है, next है आपका mot gauge guarantee company, mot gauge मतलब कुछ गिरवी रखने का business है, mot gauge करना, ऐसी company होती है, जो loan तो आपको दिलाती है, बदले में उन्होंने guarantee दिया है, कि वो आपका, कोई समान गिरवी ले रहे हैं, तो और loan उस तरीके से आपको दे देंगे, कुछ गिरवी रखके, loan आपको दे देंगे, तो यह mot gauge guarantee company है, जो guarantee दिलाती है, कि loan तो मिली गई मिलेगा, बस आप अपने instrument, अपने जो भी asset है, वो गिरवी रखते हो, क्योंकि थोड़ा काम specific हो जाता है, इसलिए अलग है, यही काम में involved रहते हैं, specific काम में involved रहते हैं, 10th है आपका, non-operative financial holding company, अब Reliance जी ओगरा का example बताया था, वहाँ पर मैंने बताया था, कि active investment होता है, holding companies के द्वारा, यहाँ पर active investment नहीं होता, यहाँ पर non-operative purpose के लिए, मतलब पैसा रखके बैठ गए हो, पैसा रखके बैठ गए हो, non-operative purposes के लिए, hold करके बैठ गए हो, non-operative purposes, यह एक और categorization हमारे देशिये अंदर, NBFCs का एक और categorization आपको देखने मिलेगा, non-operative का मतलब है, अरे भाई, आपने investments hold करी हुई है, बट उन्हें actively कहीं पर लगा नहीं रहे हो, बस आपने hold करके रखा हुआ है, जैसे अम्बानी जी के पास Reliance के share है, अब वो share manage करने के लिए कोई company होगी, वो non-operating financial holding company होगी, जो की operating activities नहीं करती, बस अपने subsidiary group के, साथी groups के share hold करके रखती है, साथी groups के share hold करके रखती है, बस यह difference है दोनों के बीच में, आगे चले, अब categorization पूरा change हो गया, यह 4 layer system आ गया है, इतनी सारी अलग अलग टाइप्स हमने बंद कर दिये, अब हम नए categorization को follow करते हैं, सर, systematically important का मतलब क्या होता है, वो NBFC जो 500 करोड या उससे जादा का उसका assets है, इससे जादा loan दिया हुआ है, 500 करोड या उससे जादा है बेटा, 500 करोड, 500 करोड, पुरानी वाले definition अब obsolete हो गई है, अब नई definition याद करनी है, बात खता, फिर भी मैंने explain कर दिया आपको, और NBFC की, systematically important NBFC की, आपको definition बता दिया है, ऐसी NBFC जो हमारे economic system की financial stability को खत्रे में डाल सकती है, ये भी ठीक है, economic survey 2019-20 का कुछ data देख लेते हैं, shadow banking, ये कई बार news में चलता रहता है, shadow banking, एक डबबा ट्रेडिंग नाम का concept भी news में चलता रहता है, पहले तो आप shadow banking समझीए, shadow banking एक ऐसा term है, जो कि उन loans के उपर applicable होता है, जो banking system के बाहर दिये गए है, जहाँ पर non banking finance companies का intermediation रहा है, shadow banking के अंदर आपके आते है, special purpose vehicles, non banking finance companies, hedge funds, hedge funds, hedge funds, hedge funds सुना है, कितने लोग जिन्होंने hedge funds सुना ही नहीं है, अमीरों के fund होते हैं, अमीर लोग इसमें पैसा मिलाते हैं, और उसको मिलाके बड़े-बड़े investments करते हैं, और अच्छा कासा return कमाते हैं, risky investments and good reward, associated with good reward, सर्फ 500 करोड आपने बोला ठीक से समझ नहीं आया, एक बड़ बचा देता हूँ, आप अगर एक NBFC है, जिसने 500 करोड या उससे जादा का लोन दिया हुआ है, और आपकी NBFC के कोई हालात खराब होते हैं, तो आप systematically important है, आपकी financial stability देश की विकास के साथ जुड़ी है, देश की economy के साथ जुड़ी है, आपकी financial security खराब नहीं होने दे सकते हैं, यह आपका non-banking finance companies के लिए systematically important होने की definition है, आगे देखे हैं, अब हम shadow banking की बात कर रहे थे, कि bank की तरही काम हो रहा है, loan देने का, deposit लेने का, बट banking sector के बाहर, वही सारे contracts, वही सारे guarantees, banking sector के बाहर जाकर, इसमें NBFC आती है, non-banking finance companies, ऐसे अलग-अलग activities, जो की banks नहीं कर रहे हैं, कोई company कर रही है, चाहे वो regulated हो, चाहे shadow banking की category में आई गी और इंडिया में shadow banking पहले से काफी बढ़ गई है, अभी फिलाल इंडिया ने 2018 में liquidity problem face करी थी, liquidity problem का मतलब है, पैसे की कमी, non-banking finance companies और banks के पास, बहुत बढ़ी पैसे की कमी आ गए थी, cash crunch आ गया था, तो shadow banks, basically shadow banking sector, हमारे देश में उस financial requirement को पूरा कर सकता ह यहाँ पर हमारे देश के अंदर जादा से जादा उधार दिया जा सकता है, जादा से जादा लोगों के भी जरूरते पूरी हो सकती है, बट कई बार यह system से ही बाहर है, और यहाँ पर कुछ guarantee नहीं है कि सामने वाला person पैसर चुकाएगा कि नहीं चुकाएगा, तो यह हमार देश की financial stability के लिए भी खत्रा हो सकती है, it can destabilize the financial system, इससे पूरा financial system destabilize भी हो सकता है, यह बात याद रखीगा, financial system destabilize हो सकता है, इंडिया के अंदर उधार अब बहुत कम मिल रहा है पहले के मुकाबले, और 2015-17 के अंदर तो और भी कम हो गया था, एक तरीके से देश में एक टाइम पर policy paralysis आ गया था, इतने जादा scam हो चुके थे ना, कि लोगों को डर ये था, कि अब अगर किसी एक person को लोन देते हैं, विजय माले टाइप, और उन्होंने नहीं चुकाया, तो बदनामी bankers की होगी, banks की होगी, तो banks भी फूख के गदम रख रहे थे, इसलिए shadow banking banking की दरोर पढ़ी दोस्तों, ये बात याद रखेगा, तो shadow banking के अंदर non banking finance companies, non banking housing finance companies, retail, non banking finance companies, retail मतलब जो हम जैसे लोगों के लेवल पर लोन देती है, retail and BFCs, और liquid debt mutual fund, अब आप कहेंगे सर mutual fund क्या होता है, चलो हम लोग मिल करना कुछ पैसा जोड कर इन्वेस्ट करते हैं, पर क्या है ना knowledge नहीं है सबके पास, चलो कोई बात नहीं, एक expert को hire कर लेते हैं, जोनोंने MBA किया है from Harvard University, ठीक है ना, उनको अच्छी कासी knowledge है, अच्छा कासा 20 साल का तजूरबा है, और उनके लिए हम, उनके द्वारा, जो भी mark regression होगा, उसमें काम करेंगे, ठीक है, ये भी समझ गए, अब इस case में, liquid debt mutual fund, LDMF क्या है, ऐसे mutual fund जहां पे हमारा पैसा, debt instrument में डाला जा रहा है, देखो यार आपका पैसा कहीं तो invest किया रहेगा, हो सकता है किसी जमीन में invest कर दिया रहा है, हो सकता है company के shares में invest किया रहा है, shares में invest किया रहा है, तो आप उस company के shares के मालिक बन सकते हो, ठीक है न, debt instrument का मतलब है, जब आप उस company को उधार देते हो, जब आप उस company को उधार देते हो, you give debt, उधार देना, यह debt instruments का part है, debt instrument मतलब आपने company को पैसा उधार पर दिया, वो आपको धीरे धीरे ब्याज भी चुकाएगी और आपका principal amount भी वापस करेगी, liquid debt का मतलब है, कि जिसको बेच के निकल जाना बहुत असान है, debt क्योंकि उधार दे रहे हो, आप मैंने liquid debt mutual fund में invest किया, मैं किसी और को बेच सकता हूँ, वो किसी और को बेच सकता है, तो because of this इसकी काफी high liquidity है, इसलिए इसको liquid debt mutual fund की category में रखा जाता है, यह आपका एक तरीके से funding mobilize करने का system है, पैसा घटा करने का, इसलिए इसको इसे अलग से देखा जाता है, NBFC के अंदर liquidity crisis बहुत बड़े level पर आ गई है, cash crunch हो गया है, दो पिछले तीन साल से हमें हमारे देश में देखने मिल रहा है, जिसका reason है, twin balance sheet syndrome, twin balance sheet syndrome का मतलब है, balance sheet तो आपको मैंने बताया ह होता क्या है, एक ऐसी financial document है, जो आपकी company की asset position को बता रही है, कितने asset है, कितनी liability है, उसको मैं balance sheet कह सकता हूँ, right, अब balance sheet जब मैं कह रहा हूँ किसी की company के, there are two problems, you know what problems are there, company ने loan लिया है, loan वापस चुकानी पा रही है, और bank ने loan दिया है, bank को वापस loan मिलनी पा रहा है, तो यह bank की balance sheet है, यहाँ पर assets, यहाँ पर liability, और यह companies की जिनों ने loan लिया है, जो loan taker है, उनकी balance sheet है, यहाँ पर liability, यहाँ पर assets, ऐसे दोनों की अपनी balance sheet आपको देखने मिल रही है, अब bank की balance sheet के अंदर, जो bank ने loan दिया है, वो उसका asset है, और जो bank ने जमा किया है पैसा, जनता से लेकर वो उसकी liability है जनता को तो वापस चुकाना पड़ेगा ना on the other hand students companies के पास जो पैसा deposit में है वो उनका asset होता है और जो उन्होंने loan लिया वो उनकी उधारी है अब business चलनी पा रहा मंदी के हाला आते companies अपना पैसा चुकानी पारी है loan का और उनकी balance sheet में problem में देखने मिल रही है कई सारे project खासका real estate माने शुदो кिये राते हैं बत वह complete नहीं किये रहते complete नहीं किये रहते क्यूंकि हो सकता है पैसे कि कमी है हो सकता है Government Olнее 1 इंद भी तो approval देने में टाइम बहुत ज़्यादा वेस्ट कर देती है उसके इलावा cost of construction, cost of production escalate हो जाती है cost of construction, cost of escalation बढ़ जाती है और cost of construction या cost of escalation बढ़ जाने की वजह से आपको देखने मिलता है कि project टाइम पर पूरा नहीं हो पाता नॉइडा के अंदर दिल्ली के पास ऐसे प्रोजेक्शन दस-दस साल से पेंडिंग चल रहे हैं, 10 साल जी हाँ, 10 years, remember that so, because companies are not able to complete their task, तो पैसा आएगा कहां से उनके पास, तो यहाँ पर एक balance sheet में problem है यहाँ पर एक balance sheet में problem है, company time पर पैसा नहीं चुका रही है, तो यह जो loan दिया हुआ है बैंकों ने, यह कैसे वापस आपाएगा, यह NPA हो जाएगा अब आप NPA समझे क्या होता है, non-performing asset, NPA का मतलब है कि 91 days बीत गए, बट अभी भी सामने से पैसा नहीं आ रहा है principle और interest amount का, NBFC को अलग-अलग categories में रखते हैं, पहले तो इन्हें कहते हैं, standard asset standard asset मतलब की ठीक है, जादा समय नहीं बीता है, यह 3 categories में है, 0 to 30, 31 to 60, 61 to 90 पहली category को SMA0 कहते हैं, दूसरी category को SMA1 कहते हैं, दीसरी category को SMA2 कहते हैं, ठीक है न, these are standard assets, these are standard assets, in 3 different parts they are categorized, standard assets में SMA क्या है, special mention account, देखो यार एक बात बताओ, आप एक bank हो, आपके अंदर एक bank फुलवा देते हैं, 0 से 30 days किसी ने payment नहीं करी, चिंतित थोड़ा होगे, कि यार 30 दिन होगा है, पैसा नहीं आ रहा, पाड़मी, 30 दिन होगा है, पैसा नहीं आ रहा, दूसरा है, 31 to 60 days होगे, तो और ज्यादा चिंतित होगे, अरे क्यों नहीं आ रहा, सामने से पैसा, लोन दिया होगा है, पैसा क्यों नहीं वापस आ रहा है, और 3rd, जब आपका 61 से 90 days होगे, तो सबसे जादा चिंतित होगे, यह SMA अकाउंट यही तो है, यह हाइलाइट कर देते हैं, 0 to 30 मतलब कि 30 दिन होगे, सामने से पैसा नहीं आ रहा है, 31 से 60 का मतलब है, यार इतने दिन होगे, इसको हाइलाइट जादा बहतर तरीके से किया रहता है, लोगों को जिन्होंने लोन लिया हुए, उन्हें कॉल किया जाता है, और बोला जाता है, किरपे अपना उधार वापस चुका हैं, पैसा वापस चुका हैं, थर्ड कैटेगरी, 61 से 90 डेज, कि भईया पैसा चुका दे, वरना NBFC डेकलेर कर देंगे, आपको, NPA पारण में डेकलेर कर देंगे, आपको नौन परफॉर्मिंग असेट, नौन परफॉर्मिंग असेट डेकलेर करने के बाद, पैनल्टी भी होंगी, इंट्रेस्ट भी ल इसको बाटा जाता है, इन तीन कैटेगरी में इसको बाटा जाता है, पहले आपने अब देखा, स्टैंडर्ड एसेट किसे कहते हैं, अब आप देखने जा रहे हैं सब स्टैंडर्ड एसेट, इसमें सबसे पहले आता है आपका NPA, non-performing asset NPA non-performing asset okay this is first first category non-performing asset दूसरी category आपकी है यह non-performing asset 91 days थे 12 महीने तक का आ जाता है दूसर है doubtful debt doubtful debt का मतलब है पैसा पता नहीं आएगा नहीं आएगा no such no such guarantee कि सामने से पैसा आएगा कि नहीं आएगा इसको कहते है doubtful debt doubtful debt is more than of 12 months 12 महीने के बाद के समय को non-performing asset क्या बोला था 91 days से 12 months के बीच में एक साल तक के बीच में एक साल पूरा हो गया doubtful पता नहीं पैसा आएगा नहीं आएगा और जब declare कर देते हो आपकी आरे पता नहीं अब तो पैसा आएगा भी नहीं आएगा आपने जब declare कर दिया कि पैसा नहीं आएगा तो उसे loss asset कहते हैं मालीजे एक करोड का लोन दिया था सिर्फ 30 लाख recover हो पाए और कुछ recover नहीं हो पाए तो 70 लाख रुपे का क्या होगा आपका loss asset loss हो जाना जो उस bank के financial advisors financial experts के द्वारा कहा जाता है कि ये अब पैसा वापस नहीं आएगा this money will not be able to come back भूल जाओ इसे ये अब तुमारा नहीं रहा पराया हो गया ये बात याद रखेगा ये अब तुमारा नहीं रहा पराया हो गया एसी situation के अंदर आपको देखने मिलेगा कि तीन कैटेगरीज में डिवाइड किया रहता है NPS को loss asset कभी भी declare किया रहा सकता है एक साल, दो साल, तीन साल जब विश्वास हो गया कि अब सामने से पैसा नहीं आएगा और bank की balance sheet से हटा दिया रहता है मतब 30 लाग रुपे मिला मिला 70 लाग का loss दिखा के हटा देंगे, या ऐसा कोई loan हमने दिया भी हुआ है उससे क्या होगा, कि अब आगे वाले आने वाले prospects पर focus करो जो बीत गई सो बार्थ गई उस पर आगे वाले आने वाले objectives, आने वाले अलग-अलग एरियास में आप अलग से ध्यान दो attention पे करो उन्हें protect करने की कोशिश करो प्लीज रिमेंबर दाट इस पार्ट अव दी substandard asset category substandard category substandard asset की category में यह आता है substandard asset ओके और पर्फेक्ट पर्फेक्ट, पर्फेक्ट, पर्फेक्ट यह तीन काटिगरीज थी substandard assets यह जो कि बिसिकली आपका NPSA non-performing assets से जुड़े हुए है तीके ना ताइम लिमेट जो बिटा यह तो टाइम लिमेट होती है इनको याद रखना है इस तरीके से याद रखेगा अच्छा एग्रिकल्चर अक्टिविटी के लिए प्रॉप सीजन देखा जाता है एग्रिकल्चर में यह तीन महीने छे महीने का तो सिस्टम नहीं देख सकते जब तक पसल उगी नहीं है तब तक वो किसान अपना लोन वापस कैसे करेगा यह बताओ एग्रिकल्चर के अंदर ना प्रॉप सीजन देखा जाता है कि कितने सीजन बीट गए एसे तो एक सीजन ही होता है क्या एक सीजन बीट गया और किसान अपनी पेइमेंट कर पा रहे है लोन की या नहीं कर पा रहे किसान अपनी पेइमेंट कर पा रहे है कि नहीं कर पा रहे अच्छा जो लंबे समय तक उगने वाली क्रॉप्स होती है वहाँ पर एक crop season देखा जाता है, long term crops के लिए, long term crops के लिए, one crop season, short term crops के लिए, short term crops के लिए, two crop season, दो राभी और हरीफ जैसी crop season की रियायत मिल सकती है, two crop season, अब इस पर कोई question मनेगा, यह भी आप याद कर लोगे, इसका भी आप answer देदोगे, तो सर अगर इतने NPA इंडिया के अंदर है, इतनी problem इंडिया के अंदर है, तो इसको solve क्यों नहीं किया राता सर, वेल NPA की वज़े से funds की कमी हो जाती है, क्योंकि banks अब और नया लोन नहीं create कर पाएंगे, पहले जो दिया था वो तो वापसा नहीं पाया, तो नया create क्यों ही करेंगे और कैसे ही करेंगे, पहली बात तो, दूसरी बात यह है बिटा, कि अगर NPA हमारी economy में होता भी है, उसकी सबसे बड़ी problem यह रहती है, उसके त्रू जो associated problem है, market में confidence खतम हो जाता है, interest rate बढ़ने लगते हैं, investors को महेंगे rate पे लोन मिलता है, तो investors को भी बहुत जादा impact करता है, तो investors का भी बहुत नुकसान होता ह care older जो है banks के उनका बहुत जादा financial loss होता है, banks के लिए market में survive कर पाना बड़ा मुश्किल होता है, तो हमारे देश की economic growth rate को negatively impact करेगा बच्चे, क्या करेगा economic growth rate आपके देश की negatively इस तरीके से impact होगी, growth देश की बढ़ेगी नहीं बलकि कम हो जाएगी, growth जो बढ़नी चाहिए that will reduce now, this is the major problem, यह एक बड़ी problem है, तो सर इनको control करने के लिए कुछ provisions है, ऐसे एन बीए बढ़ते रहेंगे, वेल अगर risky area में आपने invest किया है, तो कुछ norms है जिनको basal norms कहते है, basic नहीं basal, basal जो की Switzerland के अंदर एक जगह है, वहाँ पर banking related BIS की meeting होई थी, bank of international supervision, नाम का एक international organization है, उसके तहत एक meeting होई थी, जिनके तहत बेदल norms discover किये गए थी, अभी मैं बात करूँगा उनकी, इसके बाद ही, पहले तो हम यह समझ लेते हैं, कि NBFC के अंदर financial crisis चल रही है हमारे देश में, बहुत बड़े level पर, mass level पर NBFCs, NPS का शिकार है, सिर्फ NBFC नहीं, बैंक भी NPA का बहुत बड़े level पर शिकार है, अब इनको solve करने के लिए, हमें solutions कोजने हैं, जिसमें सबसे पहले तो, हमें risk basis पर ही loan देना चाहिए, because of the financial fragility, जो बहुत जादा risky है, उदर investment देने के लिए, RBI इसे special permission लेनी चाहिए, ठीक है न, ये बात याद रखने हैं आपको, so to arrest financial fragility of the banking system, RBI ने कहा है कि कुछ हमारी बात समझो, RBI ने कहा है कि health score methodology देखो, और एक बहुत बड़ी problem है, roll over risk उसको कम करने की कोशिश करो, roll over risk का मतलब क्या है, अब NBFC भी, खुद कहीं से पैसा लेकर आ रही है, हमें loan देने के लिए, है न, हाँ या न, मान लो, उन्होंने 5 साल के लिए loan लिया है, 6% पर, और हमें 10 साल के लिए loan दे दिया, 9% पर, हमारे को अभी 10 साल में चुकाना है, उसने जिन से खुद लिया है, उनको उसे 5 साल में चुकाना है, एक problem तो यह है कि सामने वाली party से जिससे आपने पैसा लिया है उसको जल्दी चुका नहा है और जिसको पैसा दिया है उससे late, aram-aram से धीर धीरे payment आएगी अराम अराम से पेमेंट आएगी ठीक है ना तो जब आपने जो लोन लिया हुआ है डेट अब्लिगेशन है वो मैचोर जल्दी हो और अपने कंटिनुएंस के लिए एक्जिस्टेंस के लिए आप बार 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 लोन ले रहे हो शॉट टर्म नेचर का तो इसे रोल ओवर रिस्क कहते हैं रोल ओवर रिस्क कहते हैं अच्छा रोल ओवर रिस्क की सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह है फ्यूचर में इंट्रेस्ट रेट चेंज हो सकते हैं देखो कम हो जाए तो अच्छी बात है बढ़ जाएं तो फिर क्या करोगे फ्यूचर में इंट्रेस्ट रेट बढ़ गए तो क्या करोगे यह एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है इस इट क्लिर टू ओल ओव यू उसके अलावा यह होल से लेविल पे फंड करते हैं पैसा लेते हैं NBFC NBFC मास लेविल पे फंड इखटा करते हैं 1000 करोड, 5000 करोड और उसे छोटे छोटे लोन्स मैं पैक करके देते हैं जैसे कि मेरे को दरुवत है 2,00,00 की मुझे कोई बाइक खरीदनी है 2,00,00 की बाइक है तो मैं जाके NBFC से लोन ले सकता हूँ बट NBFC ने खुद होलसेल लेविल पर पैसा उठाया है तो यह होलसेल फंडिंग के एक्जामपल के तहरत आता है यह होलसेल फंडिंग की कैटिगरी में आता है तो रोल ओबर रिस्क और होलसेल फंडिंग अब आप समझ गए है सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह हो रही है कि करिंट मार्किट सिचुएशन बहुत खराब है युक्रेन रशिया बहुर उसका एक रीजन है और NBFC को पैसे की जरुवत है कैपिटल की जरुवत है और कैपिटल बहुत लिमिटेड अवेलेबल है टार्ट अप डूपती जा रही है अमेरिका के बैंक्स कोलाप्स की कगार पे आ गए है तो NBFC इसको पैसा देगा कौन इन्वेस्ट करेगा कौन यह है सबसे बड़ी प्रॉब्लम यहां से इनके पास रेगुलर पैसा आता रहे यह लोन देते हैं और लोन सामने से रिटर्न ना करे तो उस तरीके से वैसी पैसे की कमी है वैसी पैसे की किल्दत है सामने वाली पार्टी भी पैसा नहीं चुका रहे है इस तरीके से यह बहुत जादा financial loss में डूप सकते हैं जो की currently होई रहे which is currently happening which is currently it is happening in India कि अगे चलें प्लीज एक क्वेशन करो आप आपके लिए क्वेशन लेकर आया हूं कि पड़ो दर आईए सर स्कीम जैसे प्रधानमंत्री इंप्लॉइमेंट जनेशन प्रोग्राम में 40% अकाउन एंपी हो जाते हैं तो फिर स्कीम कंटिनुईशन में कैसे रहती है पहली बात तो वो सोशल वेलफेर के लिए हम चाहते हैं गरीब लोगों को लोन मिले असिस्टेंस मिले ठीक है न तो अगर वो एंपी हो भी जाती है तो आपके गरीब लोगों का ओपर रिस्क लिया है उसमें कुछ बुरा नहीं है आपने बड़े बिजनसमेन को पैसा देकर रिस्क नहीं लिया है тепर पहली बात तो यह है ना पहली बात तो ये है, दूसरी बात ये है, कि जब आप इस तरीके से पैसा उधार पर लेते हैं, लोन लेते हैं, तब आपको ये देखने मिलता है, कि अगर वो safe investments ना हो, तो NBFC की financial problems बढ़ेंगी, बट government, government तो चाहती है, social welfare create करना, government तो चाहती है, social welfare को बढ़ावा देना, government तो चाहती है, protect करें, इंडिया के consumers को, तो सरकार अगर दे रही है, scheme और scheme में अगर NPA हो जा रहे हैं, तो it is not such a big problem also, और ऐसी बात है, MSMEs जाज़ा तर अपना पैसा लोटाती है, small investors are very responsible, तो उनको आप बुरा बोलो मूँ, ठीक है, अब ये देखो ज़रा, NBFCs, इंडिया के अंदर, इन में से कौन सा कर्थन सही है, they cannot engage in acquisition of shares issued by the government, अरे, they cannot accept demand deposit, they cannot accept demand deposit, तो इसमें, अरे, ये गल्ती हो गई, कि correct, मैं, यहाँ पर correct लिखा है, यह मैंने पढ़ानी है, आपके लिए, which are the following statements, these are correct, they cannot accept demand deposits, yes, they cannot, yes, they cannot, दूसरी बात, they cannot engage in the acquisition of securities, नहीं कर सकते हैं, मैंने बताया था, shares खरीद बेच सकते हैं, shares खरीद बेच सकते हैं, तो two only is correct, के वल दो, that is monetary policy, मौद्रिक नीती, आज हम करने जा रहे हैं, मेरे साथ, time लगेगा, इस session को complete होने में, it's going to be a long session, आपको पूरे focus से, पूरे effort से, इस session को करना होगा, like जरूर कर देना, हमारे इस initiative को support करने के लिए, let us start with today's class, monetary policy, हमारे देश की एक economic policy है, जो RBI समालता है, RBI कौन है, जी, Reserve Bank of India, इस class में हम बाग करेंगे, monetary policy होती क्या है, types of monetary policies, quantitative और qualitative instrument होते हैं, तो यह क्या instrument है, क्या tool है, और ultimately हम, इन के बाग, monetary policy के main related aspects, जानेंगे, समझेंगे, अब, monetary policy है क्या, एक economic policy है, जो की RBI के दोरा संचालिक की जाती है, हमारे देश में, दो तरीके की economic policies आपको देखने मिलती है, at one end, you have monetary policy, at the other end, you have fiscal policy, जिसकी आने वाले time में classes होंगी, monetary policy, RBI देखता है, fiscal policy, ministry of finance देखती है, monetary policy के अंदर RBI, हमारे देश में money supply को increase या decrease करने की कोशिश करता है, जो पैसा आपके हाथ में घूम रहा है, उसको बढ़ाने की, या घटाने की कोशिश करता है, और fiscal policy में, Indian government, ministry of finance, technically budget प्रिपेर करते हैं, और tax बढ़ाना है, घटाना है, इससे related decisions लेते हैं, तो money supply, monetary policy में देखी रहती है, और budget कितना बनाना है, tax कहां खर्चना है, tax कहां से कमाएंगे और कहां खर्चेंगे, ये सारे decisions आपके, fiscal policy के तहर देखने मिलते हैं, अब monetary policy, basically इसी लिए होती है, कि हमारी अर्च वहस्था में, महेंगाई को, inflation को regulate किया जा सके, जहां पर monetary policy, महेंगाई को भी regulate करती है, money supply को भी regulate करती है, regulate करना मतलब एक limit में रखना, देखो, कभी भी खाना बना रहे हो, अगर आप full flame पे खाना बनाओगे, कम, बहुत ज़ादा भी नी चाहिए, बहुत कम भी नी चाहिए, इसी तरीके से आपको देखने मिलता है, economy में भी, जब भी आप महेंगाई देखते हो, नहीं बहुत ज़ादा, नहीं बहुत कम, unemployment level भी कम करने हैं, बेरोजगारी कम होनी चाहिए, लोगों के पास jobs हो, growth को बड़ावा दिया जा सके, और money supply regulate की जा सके, यह objective है, monetary policy का, अगर definition देखना चाहोगे, monetary policy refers to the policy of central bank, हमने देखा, RBI की policy है, it is the policy of the central bank, मैंने अभी अभी बताया, RBI की policy है, with regards to the use of monetary instruments, जहाँ पर आप अलग-अलग तरीकों का इस्तमाल करते हो, लक्ष को हासिल करने के लिए, लक्ष क्या है, महेंगाई कंट्रोल करना, देश की growth को बड़ावा देना, बेरोजगारी कम करना, prices को stable रखना, अलग-अलग खाने पीने की चीज़ों के, अलग-अलग चीज़ों के prices को stable रखना, ताकि देश की growth बढ़ सके, ताकि देश में development हो सके, और RBI को, monetary policy को चलाने की power, RBI Act 1934 के द्वारा मिला है, Reserve Bank of India Act 1934 नाम के कानून के तहत मिला है, RBI Act 1934 provides power to the Reserve Bank of India, ताकि वो इंडिया में monetary policy को control कर सके, तो मैंने बहुत simple words में पता है, पूरे देश के लिए एक macro economic tool है, एक तरीका है, जिससे RBI पैसे के संचार को, money के supply को manage करता है, as part of its monetary policy, जहांपे हमारी economy में growth भी हो, महेंगाई भी ना बड़े, यह साली चीज़ें बढ़ावा RBI के त्वारा दिया जाता है, तो अब समझ गए आप definition क्या है, monetary policy की, objectives क्या है, लक्ष क्या है, आकिर हासिल क्या करना चाते हो, यह भी समझ गए, अब यह समझो, कि monetary policy दो तरीके की होती है, पहले तरीके की monetary policy को, expansionary monetary policy कहेंगे, मतलब basically यह आपके दो लक्ष को signify कर रहे है, कि आप करना क्या चाते हो, monetary policy से आप दो चीज़ें कर सकते हो, या तो आप अपनी economy में growth को बढ़ावा दे सकते हो, या आप अपनी economy में inflation को कम कर सकते हो, दो अलग-अलग purpose है, ग्रोध को जब बढ़ावा देते हो, तो inflation बढ़ता है, inflation क्या होता है, महंगाई, मुद्रास्विती, चीज़ों के दाम बढ़ते हैं, और जब आप inflation कम करते हो, तो चीज़ों के दाम कम होते हैं, yes, expansionary monetary policy, एक ऐसी सरकार की RBI की नीती है, जिसमें RBI ही चाहता है, हमारे देश के अंदर, जादा से जादा पैसा लोगों के पास घुमे, bank के interest rate कम कर दिये जाते हैं, ताकि आपको loan असान तरीके से, असान किष्टों में, कम interest rate पर मिल सके हैं, जब कम interest rate पर loan लोगे, तो आप पैसा, देश की growth, देश के development में invest कर पाओगे, देश की growth and देश के development में कैसे invest करोगे, let's say you are a businessman, आपने loan लिया, bank से, कम interest rate पर उसको अपने business में लगाया, नई factories खोली, नई shops खोली, नया production किया, लोगों को जादा से जादा jobs पर रखा, नौकरियों पर रखा, और ultimately उससे क्या होगा, उससे देश में employment level बढ़ेगा, आपका business बूम कर रहा है, तो आप tax भी जादा पे करोगे, देश तरक्की करेगा के नहीं करेगा, of course करेगा, तो businesses बढ़ेंगे, business बढ़ेंगे, तो growth बढ़ेगा देश का, development बढ़ेगी देश की, growth और development सुदरेगी, तो of course, expansionary monetary policy के माध्यम से, जब interest rate कम कर दिये जाते हैं, तो market के अंदर, जादा पैसा लोगों के हाथ में घूमता है, अब कुछ technical words को असान मनाते हैं आपके लिए, सबसे पहले यहां लिखा है liquidity, liquidity मतलब जो पैसा, जो money market में circulate हो रहा है, मैं अगर आपको दो option दो, कि एक glass में बरफ पड़ी है, उससे अपनी प्यास बुझा लो, या glass के अंदर पानी पड़ा है, उससे अपनी प्यास बुझा लो, आप कौन सा लिना चाहोगे दोनों मैंसे, obviously जिस glass में पानी है, क्योंकि बरफ जब तक पिगलेगी नहीं, तब तक आपके लिए usable नहीं हो पाएगी, पानी को तुरंत पी जाओगे, तुरंत यूज कर पाओगे, मतलब liquid है तो बहतर है, अब money भी तुरंत अगर आप इस्तमाल कर सकते हो, तो उसे liquid money कहते हैं, जैसे मैं आपको पैसा देना है, मैंने अपना wallet निकाला, मैंने 500 का note निकाला और मैं कहा ये लो, मतलब it is very liquid, बट मुझे अगर आपको पैसे चुकाने होते हो, और मैं कहता कि ये लो, सोने का एक chain है, अपना पैसा निकाल लो इससे, तो आपको उसे melt करवाना पड़ता, उसमें से सोना extract करना पड़ता, गोल्ड और उसके बाद ही आपको पैसा मिल पाता, या जब गोल्ड सेल करते तब पैसा मिलता, ज्वेलर के पास जाकर, तीसरा option है, मैं बोलू कि ये लो मेरे मकान के कागस, मेरी जमीन के कागस मैंने आपके पास रख दिये, अब आहाँ आप कहोगे कि सर, इसको बेचने में ही महीना लग जाएगा, फिर इसकी registry होगी, कितना time लगेगा, it is the least liquid, it is the least liquid, least liquid का मतलब यह है, कि आपको ये देखने मिलेगा, कि कम से कम, liquidity है, real estate की time लगता है, cash में convert करने में, more liquid, उतना जितना liquid, उतना जल्दी convert कर लोगे, least liquid, जितना कम liquid है, उतना late conversion होगा, ये आपका expansionary monetary policy में, जब मैं liquidity का concept बता रहा हूँ, क्योंकि जब expansionary monetary policy कर रहे हो, इस रहा पे चल दिये हो, तो आप चाहते होगी, ज़ादा पैसा economy में circulate हो, ज़ादा liquidity economy में circulate हो, पैसा घूमता रहे लोगों के हाथ में, दूसरा है, contractionary monetary policy, ये कब चाहिए होगा, जब inflation बहुत ज़ादा होगया, मेंगाई बहुत ज़ादा होगए, तब चाहोगे कि मेंगाई कम करना, because किसके ओपर सबसे ज़ादा नुकसान होगा, the poor people, जो गरीब हैं, उन पर इसका सबसे negative impact होगा, तो आप money supply को, या liquidity को कम करना चाहते हो, जो bank सस्ती किष्टों पर, कम interest rate पर loan दे रहे थे, अब आप interest rate बढ़ा दोगे, what is happening in the last two, one to two years, क्या हो रहे हमारे देश में, हमारे देश में, बहुत ज़्यादा महंगाई बढ़ गए थी, इसलिए RBI एक तरीके से, contractionary monetary policy यूज़ कर रहा था, मैं आगे बताऊंगा, accommodative hawkish policies क्या क्या होती है, इसब क्या होता है, I will discuss, बट अभी कि आप यह समढ़ लो, कि RBI ने contractionary monetary policy यूज़ करी, और क्यों यूज़ करी, ताकि लोग को कम loan मिल सके, interest rate बढ़ा सके, लोग अपने आपी loan नहीं लेंगे, attractive नहीं लेंगा, तो आपके अज़ पैसा आएगा, पैसा आएगा, घर खरीदोगे, गाड़ी खरीदोगे, बाइक खरीदोगे, तो contractionary policy में, वो आप पैसे की supply को ही रोग दे रहे हो, ताकि लोगों के हाथ में पैसा ना जाए, जब पैसा नहीं जाएगा, लोग खर्चा नहीं करेंगे, तो अपने आप market में जो money circulate हो रहा है, वो कम हो जाएगा, money supply कम हो जाएगा, liquidity कम हो जाएगी, और ultimately किसी भी देश के अंदर, inflation को आप control कर सकते हैं, ऐसा कोई short shot तरीका नहीं है, क्योंकि India also is struggling, in controlling inflation, और इंडिया में inflation control करने का काम है, किसका ही जिम्मेदारी, किसके कांधे पर दी है, तो RBI को हमने ये जिम्मेदारी दी है, कि RBI, monetary policy committee के माध्यम से, इंडिया में inflation को control कर सकता है, सरकार की एक policy है, जिसे कहते हैं, monetary policy, और उस monetary policy को चलाने वाली एक कमिटी है, जिसको कहते है, monetary policy committee, अब उस monetary policy committee के द्वारा, हमारे देश में, inflation को 2 से 6% की range में रखने की कोशिश की जाती है, minimum 2%, maximum 6%, इस range में रहे तो अच्छा है, 6 से उपर गया, problem है, trouble for us, 2 से कम गया, then it is also trouble for us, भारत सरकार चाती है, कि RBI एपनी जिम्मेदारी बखूबी निभाए, इसी लिए RBI ने, और Government of India ने, 2015 में, मिलकर, monetary policy committee बनाई, जो की, कि कि कमिटी के recommendation पर बनाई गई थी, उरजीत पतेल committee की recommendation पर, ये कौन है, ये RBI के पूर्व governor, एक्स governor रह चुके है, 2015 में, इनी की recommendation पर, बनाई गई, monetary policy committee, RBI और Government of India ने मिलकर, जिसमें 6 member हैं, 3 आते हैं RBI से, और 3 आते हैं आपके, center government से, 3 people are from the RBI, Reserve Bank of India, उन 3 भी, लोगों में से कौन-कौन होते हैं, मैं बताता हूँ, 3 center government से आते हैं, आप ये curious होगे जानने के लिए, कि ये 3 लोग RBI के है कौन, एक तो आपके governor है, एक आपके deputy governor है, और तीसरे जो हैं आपके, वो RBI के ही executive board के एक member होते हैं, Reserve Bank of India के executive board होता है, उसके member होते हैं, ठीक है न, तो monetary policy committee, इसके उपर बकायदा मैं आपको points दे रहा हूँ, 2015 में बनाई गई, कौन सी committee के basis पर, उरिजीत पटेल committee के basis पर, अरजीत पटेल नहीं, उरजीत पटेल, ठीक है न, आगे, इसमें 6 member होते हैं, तीन government के, center government के और 3 RBI के, center government के वाले members जो है, नाम देती है, और 3 जो RBI के member है, वो ex-officio member है, अब ये ex-officio क्या होता है, quality में आपने पढ़ा होगा, कि एक committee का, एक seat पर, एक post पर बैठने की द्वारा, automatically, आप एक और post accept कर लो, जैसे इंडिया के, vice president जो है, वो राजसभा के chairman भी है, क्यों क्योंकि वो ex-officio post है, एक post जो दूसरी post के साथ connected है, अब RBI के governor, monetary policy committee के member भी है, क्योंकि ex-officio उनको वो post दी गई है, दूसरी बात, RBI के जो member है, RBI के जो monetary policy committee के जो member है, तीन total लोग है, जिसमें एक governor, एक RBI के deputy governor, और RBI के executive board, जो central board है, उसके executive director, उसके director जो है, वो member है, और तीन लोग center government जो nominate करती है, वो कोई भी हो सकते हैं, वो कोई भी हो सकते हैं, कल को जाके मुझे भी बोला जा सकता है, अगर center government को लगता है, कि ऐसे लोग जो की economics में strong है, किसी college के professor है, जैसे पम्मी मैडम, डेली स्कूल अफ एकॉनमिक्स की dean होती थी, उनको मौका मिला था, कि वो आके member बन सके, उनको मौका मिला था, कि वो आके monetary policy committee में बैठ सके, ऐसे Indian statistical institute है, उसके एक member, उसके जो एक professor थे, वो member बने थे, तो ऐसे लोग, जिनको economics में अच्छा खासा तजूर्बा है, knowledge है, उनको monetary policy committee में member बनाया जा सकता है, है ना, तो तीन member है, center government की तरफ जो लाए जाते हैं, center government को भी क्या सपने आ रहे हैं, कि किसको nominate किया जाएगा, there shall be some proper evaluation committee, है ना, क्यूंकि प्रदान मंत्री जी के पास इतना time है क्या, कि एक एक person को choose करेंगे, तो basically, cabinet secretary, नाम की एक बहुत senior position होती है, जिसके लिए आप तयारी कर रहे हो, आप सब IS बनना चाहते हो, IS officer, सबसे senior most government of India में होते हैं, cabinet secretary, दिल्ली में cabinet secretariat भी है, cabinet secretary की एक committee है, जिसका नाम है search and selection committee, क्या नाम है search and selection committee, जो क्या करती है, search करती है, उन लोगों को जो की competent है, इसमें member बनने लायक, उनको select करती है, और center government को उनका नाम सुझाव देती है, नाम बताती है, कि देखो ये 6 लोग है, A, B, C, D, E, F, इन में से आप किसी भी तीन member को monetary policy committee में, center government के nominee के तौर पर ला सकते हो, अब सरकार को देखना होगा, कि A, B, C, D, E, F में से कौन जादा competent है, और उन तीन लोगों को फिर वो nominate कर देंगे, इस monetary policy committee में, तो तीन RBI के हो गए, तीन center government के हो गए, बट एक बार आप a point हो गए, आपका एक बार four years का time, या जो भी time आपको दिया गया, वो complete हुआ, उसके बाद you will not be reappointed, कोई राजे महराजे थोड़ी ना हो, कि बार-बार एकी seat पर बैठे रहो गई, ये democracy है इंडिया में अब, एक seat पर आपको मालिकाना हक नहीं मिल जाता, it is a public post, तो यहाँ पर reappointment not acceptable, अब prelims में question कैसे बनेगा, prelims में बनेगा कि monetary policy committee, recently RBI के efforts के द्वारा 2021 में बनाई गई थी, गलत 2015 में बनी थी, question बनेगा कि ये monetary policy committee, रगुराम राजन committee की recommendation पे बनाई गई थी, गलत 6 member होते हैं, ऐसे multi statement question UPSC पूछ सकते हैं, question मनेगा कि प्राइम मिनिस्टर officer के principal secretary, search and selection committee के member होते हैं, वो select करते हैं, गलत cabinet secretaries के member होते हैं, अच्छे search and selection committee में RBI governor भी होते हैं, ये बात याद रखनी है, RBI governor भी है, cabinet secretary भी है, जो नाम suggest करते हैं, center government को की इन लोगों को nominate किया रहा सकता है, monetary policy committee में, अब आप पूछेंगे, बाकी 3 member जो RBI के हैं, उनका tenure कितना होगा, ये आप पूछोगे न, कि मैंने क्या बोला, total 6 member हैं, 3 सरकार की तरफ से, 3 center government की तरफ से, और 3 RBI के employees हैं, अब आप पूछोगे, RBI के employees का कितना time है, क्योंकि center government वालों का, मैंने बता दिया, 4 साल का है, उससे कम भी हो सकता है, और reappointment नहीं होगा, RBI वालों का, जब तक वो अपनी post पे बैठे हैं, लेट से RBI के governor, अभी शक्तिका अंदास जी हैं, तो तब तक वो monetary policy committee के member हैं, कल जाके, XYZ कोई और बन जाते हैं, तो वो बन जाएंगे, monetary policy committee के member, तो जब तक वो अपनी original seat पे बैठे हैं, तब तक वो RBI के, monetary policy committee के member के तोर पे होंगे, ऐसे question निकलते हैं, UPSC में, prelims के अंदर, that is why I am again and again, reiterating on these points, please remember them, 6 लोग कौन है, समझ आ गया, एक governor, एक deputy governor, एक RBI के central board के executive director है, वो member होते हैं, इनके इलावा 3 और member, जो की center government appoint करती है, cabinet secretary की सर्चन selection committee है, उस committee की recommendation के basis पर, उसमें RBI governor भी होते हैं, जो भी appoint किया गया है, चार साल के लिए किया जाएगा, या उससे कम समय के लिए, जो भी उन्हें order दिये गए हैं, और उन्हें reappointment नहीं मिलेगा, नहीं मिलेगा, नहीं मिलेगा, अच्छा, monetary policy committee, हर 3-3 महीने में मिलती रहती है, साल में कम से कम 4 meeting तो होनी ही चाहिए, RBI के हिसाब से, और इनको Indian Constitution के हिसाब से, भारतिय सम्विधान के हिसाब से नहीं, बलकि RBI Act के हिसाब से यह power मिली है, एक question मना दो, और बना हुआ है prelims में, कि Indian Constitution, monetary policy committee को बनाता है, अब आप confused हो जाओगे, आपको लगेगा कि हाँ हो सकता है, Constitution का part हो, बिल्कुल possible है, बट इन रियालिटी, आपको यह देखने मिलेगा, कि RBI Act के तहथ है, यह बहुत बहुत अच्छा question, UPSC ने पहले पूचा हुआ है, कि Constitution of India, monetary policy committee को बनाती है, गलत, Constitution of India नहीं, कौन सा कानून, RBI Act 1934 में, amend करके हमने यह provision डाला है, RBI Act 1934 में, section भी बता दू, विश्वास नहीं है, तो section 45 ZB of the RBI Act, तो Constitution में नहीं लिखा, बल्कि यह amend हुआ है, हमारे RBI Act को amend किया गया है, 2016 में इसको शुरू किया है, 15 में बनाने के लिए recommendation दी, 16 में इनकी पहली meeting हुई, 29 September को, और तब जाकर, इस monetary policy committee को बनाये गए, अब यह क्या करते हैं, यह meeting करते हैं, regularly हर 4-3-3 महीने में meeting होती है, साल में कम से कम 4 meeting तो, होनी ही होनी चाहिए, और जिसमें यह फैसला लेते हैं, कि हमारे interest rate बढ़ने चाहिए, या नहीं, लोन लेना महेंगा होना चाहिए, या सस्ता होना चाहिए, शुड इंटरेस्ट रेट इंक्रीज, और शुड इट भी डिक्रीज, क्या होगा, वो monetary policy committee decide करेंगी, जैसे होता है न, पंच बैठे होते हैं गाओ में, छे पंच बैठे हैं, सरपन्च होगा, साथ मिलके फैसला लेंगे, इसी तरीके से, monetary policy committee के लोग भी फैसला लेते हैं, इंटरेस्ट रेट क्या होने चाहिए, हमारे देश के अंदर, लोन किस रेट पर मिले लोगों को, ये decide करते हैं, क्यों क्योंकि, इंटरेस्ट रेट बहुत डिरेक्ली कनेक्टेड है, विद धी इंफलेशन, अभी मैं बताऊंगा कैसे, अच्छा, एक और मुद्दे की बात है, हर 6-6 महिने में, RBI को एक report print करनी पड़ती है, जिसको कहते हैं, monetary policy report, RBI को हर 6 months में, MPR, monetary policy report, publish करनी पड़ती है, जिसमें RBI को बताना पड़ता है, कि उन्होंने क्या steps लिये हैं, क्या effort किया, क्या काम किया है, महंगाई को control करने के लिए, और आने वाले 6 महिने से लेकर, डेड़ साल तक, महंगाई का क्या हाल रहेगा, हमारे देश के अंदर, यह forecast देते हैं, हर 6-6 महिने में, ताकि यह तैयार रहे, आने वाली किसी भी problem से लड़ने के लिए, इसी लिए इनकी report बहुत ज़्यादा important होती है, अच्छा, अब 6 members मैंने बोला, मान लेते हैं उनमें से कुछ लोग बिमार है, 3 लोग बिमार हैं, 4-3 लोग ठीक हैं, तो क्या meeting होगी? नहीं होगी, 4 लोग ठीक हैं, 2 लोग बिमार हैं, तो क्या meeting होगी? Yes, minimum आपको 4 परसन चाहिए, minimum 4 लोग चाहिए, minimum 4 people, 4 members you need, for quorum purposes, quorum क्या होता है? quorum का मतलब है गणपूर्ती, मतलब 6 लोग की committee है, meeting कब हो? जब minimum 4 लोग हो, जब 4 हो, 5 हो या 6 हो, तभी meeting हो सकती है, तभी decisions लिए जा सकते हैं, let's say 4 से भी कम लोग available है, उस दिन meeting नहीं होगी, उस दिन बोल दिया जाएगा, कि आप घर जाएए, जिस दिन more than 4 होंगे, तभी जाकर, आपको देखने मिलेगा, इसकी meeting करवाई जाएगी, इनकी meeting होगी, ये decision तभी ले पाएगे, are you done with the concept of monetary policy committee, आप सब के mind में ये fix हो गया होगा, इसके बाद हमें instruments of monetary policy के बारे में बात करना है, दो instrument है, quantitative, qualitative, और इन दोनों में, कई सारे, चोटे चोटे instruments आते हैं, कई सारे instruments की बात करेंगे, जिसमें सबसे पहले हम, quantitative instruments, दो तरीके के हैं, quantitative, qualitative, हिंदी में बूलू तो, quantitative को कहा जाता है, मातरात्मक, हिंदी में, qualitative को कहा जाता है, गुनात्मक, हिंदी में, गुणात्मक साधन और मात्रात्मक साधन हिंदी में कहा जाता है टफ लग रहा है सुनने मैं जो हिंदी मेडियम के लिए उनका भी फायदा हो यार उनको नुक्सान क्यों हो तो उनके लिए भी मैं हिंदी वर्ट बताता रहा quantitative methods वो methods होते हैं जिसमें आप money supply को increase, decrease करने की through some general tools कोशिश करते हो money supply बढ़ाने की money supply घटाने की इन्हे quantitative tools कहा जाता है ताकि volume of money जरुवत पढ़ने पर increase या जरुवत पढ़ने पर decrease हो सके जिसमें bank rate, repo rate, reverse repo rate CRR, SLR, open market operations आते हैं quantitative techniques जो है instruments जो है ये indirect तरीके से इन्फलेशन को, indirect तरीके का मतलब है कि आपको loan अलग interest rate पर कम या ज़ाधा interest rate पर provide करके देश में ये inflation को control कर लेते हैं कैसे? आईए समझते हैं अब हमें अलग अलग type के instruments देखने हैं, मैं अगर easy तरीके से समझाना चाहूँ तो पहले मैं short term बताऊंगा और फिर मैं long term बताऊंगा short term और long term में कौन से successful होते हैं? short term के अंदर आपको देखने मिलता है repo rate और दूसरा देखने मिलता है reverse repo rate दूसरा देखने मिलता है reverse repo rate long term के अंदर आपको देखने मिलता है bank rate जिसमें आजकल external benchmark rate नाम का एक rate है इतने rate आएंगे तुम confuse हो जाओगे पर revise एक बार कर लिया तो बहुत असान हो जाएगा यह topic तुमारे लिया जो यह repo rate और reverse repo rate है यह आपके liquidity adjustment facility नाम की category में आते हैं किस में आते हैं liquidity adjustment facility LAF इस term को कहा जाता है LAF liquidity adjustment facility let's see what liquidity adjustment facility is एक साल से कम समय के instrument है rate of interest है LAF में आते है liquidity, liquidity मतलब money supply है ना adjustment बढ़ा सको, घटा सको जरूद पढ़ने पर facility liquidity adjustment facility LAF first we will deal with the repo repo rate किसी की short form है क्या यह yes repurchase obligation rate फिर से खरीद लेने का obligation if I say that I am in need of money आपके वसू सर को पैसा चाहिए वसू सर को आप से थोड़ा पैसा चाहिए आपने का sure सर आप हमसे पैसा ले लीजे बट देखो सर आप वैसे तो एक सजन इंसान लगते हो बट कुछ guarantee कुछ security के लिए हमारे पास रख सकते हो मैंने कहा I will keep my mobile phone with you आपके पास मैं mobile phone गिर भी रख रहा हूँ मैं इससे वापस खरीद लूँगा हमें contract कर रहे हैं आपसे मैं वापस खरीद लूँगा after six months तो अभी मैं आपको अपना mobile phone दे रहा हूँ as security और आपसे पैसा ले रहा हूँ फिर जब मैं आपको कुछ time के बाद पैसा वापस करूँगा तब आप मेरा mobile phone मुझे वापस दे देना फिर डील है बदले मैं आपको कुछ interest दे दूँगा अगर मैं आपसे लेट से 30,000 रुपीज ले रहा हूँ तो मैं आपको 31,000 रुपीज दे दूँगा 30,000 आपसे लिया था आपको 31,000 मिल रहे हैं आपको 1,000 का benefit मिला आप भी खुश मैं भी खुश फेर एनफ, फेर पॉइंट है अब इसको RBI के context में देखो कि यहाँ पर वसूसर की जगह एक scheduled commercial bank होता एक bank होता जैसे IDBI, जैसे ICICI, PNB Standard Chartered Bank, कोई भी Indian या foreign, सरकारी या private bank हो और दूसी तरफ आप नहीं RBI हो RBI Reserve Bank of India आपको RBI बोले, bank को RBI बोले कि bank आपको पैसा चाहिए, क्यों चाहिए bank कहेगा क्योंकि हम लोगों को loan में पैसा दे सके है हमारे पास बहुत सारे customers खड़े हैं पैसा मांगने के लिए and we want to give them loan RBI कहेगा ठीक है, आप मुझसे loan ले लो, पैसा ले लो not an issue आप में से जो amount है वो ले लो बदले मैं security क्या रखोगे bank कहता है, कि bank के पास कई सारी government securities होती है government security मतलब वो instrument जिससे government जनता से पैसा उधार लेती है government जनता से पैसा उधार लेती है government banks से पैसा उधार लेती है तो banks को अभी चाहिए पैसा अभी cash चाहिए तो वो ये paper securities का क्या करेगा contract का क्या करेगा एक तरीके के instrument है इनको bank बोल सकता है कि RBI ये security अपने पास रख लो गिर्वी रख लो मैं कुछ time के बाद पैसा देकर इनको वापस ले लूँगा और जब मैं आपको पैसा दूँगा तो जितना original principal amount है वो तो दूँगा interest भी दूँगा उस पर वही interest repo rate या repurchase obligation rate कहा जाता है कितना असान था बहुत असान concept था के नहीं था और ये सिर्फ short term है ये एक साल से कम समय के time period से connected है इसे कहा जाता है repo rate जब हम हमारे देश के अंदर repo rate लेकर आते हैं तो हम repo rate के माध्यम से कितना पैसा economy में circulate हो रहा है वो control कर पाते हैं किस तरीके से बहुत simple चीज़ है सुनना और समझना एक table बना रहा हो हो सकता है आपकी अर्चवस्था में inflation हो, महंगाई हो महंगाई का मतलब है कि लोगों के हाथ में बहुत जादा money circulate हो रहा है, बहुत पैसा गूम रहा है, लोग धडलने से पैसा खर्च रहे हैं और चीज़ों के दाम बढ़ते जा रहे हैं या हो सकता है कि आपकी economy में recession हो, money supply बहुत कम हो, जैसे lockdown के बाद तुरंट इंडिया में था, ये दो situations possible हैं इंडिया के अंदर, है ना अब पहली situation में जब money supply जादा हो रखा है, तो उसे कम करना पड़ेगा, obviously दूसरी situation में money supply कम है तो उसे जादा करना पड़ेगा, पर करोगे तो कैसे करोगे, in first situation RBI जो है उस case में अगर महंगाई बढ़ी हुई है बहुत जादा, तो repo rate बढ़ा देगा, let's say 8% कर दिया repo rate let's say, 8% कर दिया repo rate, RBI ने repo rate बढ़ा दिया, अब क्या होगा कि जो भी bank RBI से पैसा ले रहे हैं RBI तो पैसा दे देगा, bank को वापस उसे करना पड़ेगा, और bank RBI के पास गिर्वी में instrument रख रहा है, collateral रख रहा है, गिर्वी रख रहा है, instruments रख रहा है या government securities जो उसके पास पड़े हैं, वो रख रहा है अब bank customers को loan देते हैं, है न RBI के रहा है कि पहले से जादा interest rate दो, क्योंकि हमने interest rate बढ़ा दिया है, we have increased it, आपको पहले से जादा देना पड़ेगा, अब bank के पास जो पैसा customers को loan में देने के लिए पड़ा था, अब customers को loan में नहीं दे पाएंगे और कहां जाएगा वो पैसा, RBI की pocket में जाएगा वो पैसा banks जादा reporate होने की वज़े से वो पैसा RBI को दे देंगे, and the banks will have lesser money to give to people in the form of loan, कम पैसा लोगों के हाथ में जाएगा, तो क्या होगा लोगों के हाथ में money supply कम होने लगेगी, इस से क्या होगा, इस से economy के अंदर prices stabilize होने लगेंगे, prices normalize होने लगेंगे, क्योंकि लोगों के पास अब पैसा नहीं है खर्चने के लिए, और reporate बढ़ाने से, हमारे देश के अंदर inflation कम होने लगेगा, महंगाई कम होने लगेगा, क्यों? क्योंकि money circulation in the hand of people is reduced now, दूसरी situation हो सकती है, कि मान लिजे, अभी के reporate के हिसाब से, हम कम कर दें 2% कर दें reporate 2% कर दें, इंडिया का reporate, 2% कर दोगे तो उसके बाद क्या होगा उसके बाद आपको देखने मिलेगा कि चीजों के दाम, prices अब increase करेंगे, क्यों? क्योंकि अब loan काफी कम interest rate में मिल रहा है जो पहले पैसा, RBI को interest के तोर पे देना पड़ता था, वही bank अब customers को loan में दे पाएंगे, और जादा से जादा customers को कम से कम interest पर loan मिल पाएगा interest will reduce, जिससे थोड़ी भहत inflation economy में बढ़ेगी, growth economy में बढ़ेगी, economy में money circulation बढ़ेगा, और देश जो मंदी के हालात में थे, जो recession के हालात में थे, जो growth नहीं हो पारी थी, वो होगी मतब जिनके पास business करने के लिए पैसा नहीं था, वो कम interest rate पर loan ले पाएंगे, business करेंगे, tax बढ़ेंगे, growth होगी, development होगी, और देश तरक्की करेगा, देश के अंदर जो job नहीं हो, create हो पारी थी, वो jobs बढ़ने लगें, क्योंकि business में के हाथ में पैसा है न, वो नहीं दुकाने खोलेंगे, factories खोलेंगे, invest करेंगे और पैसा बढ़ेगा economy में, कितना आसान concept है, आपस में interlinkage समझ पा रहे हो, आपस में interlinkage समझ पा रहे हो, इसी लिए तो मैंने बताया, कि इंडिया के अंदर, अगर आपको monetary policy instrument देखना है, तो सबसे पहला सबसे शुरुआत में repo rate ही आता है, इसे कहते हैं, repurchase obligation rate, इसका उल्टा होता है, reverse repo rate, ये तो आपको पहला concept देखने मिला, जहांपे repo rate में, एक fixed interest rate के basis पर RBI, liquidity या पैसा provide करता है, बैंक को, और बैंक बदले में क्या देते हैं, collateral रखते हैं, गिरवी रखते हैं, government security या और कोई approved security जो RBI अलाओ कर देता है, तो ये वो rate है, जिस पर हमारे banks को, पैसा उधार पर लेने का मौका मिलता है, from RBI when they are having shortage of funds, दो situation बताई, जहांपर आप repo rate बढ़ा सकते हो, या घटा सकते हो, जब RBI increase कर देता है repo rate, RBI के लिए पैसा उधार लेना, RBI से बैंकों के पास पैसा उधार लेना काफी costly हो जाता है, क्योंकि अब ज़्यादा rate of interest देना पढ़ रहा है RBI को, जिस वज़े से banks, they are forced, force किया जा रहा है उनको, कि और ज़्यादा interest दो, और ज़्यादा interest दो, अब जनता उतने high interest पे loan लेगी नहीं, from taking loan and spending money, पैसा है नहीं, उत्खर्चें ये नहीं, तो महंगाई control होगी, इस तरीके से RBI control कर पाया money supply को, RBI control कर पाया, inflation को, RBI control कर पाया, economy को, और balance कर पाया, stable कर पाया, दूसरी situation, अब दोस्वें यहाँ ध्यान से सुनो, जब RBI चाहता है, कि economic activities बढ़े, business करनी लें, लोग को high interest rate पर loan मिल रहे, in that situation, RBI can reduce the repo rate, कि कल जाकर, अगर recession की situation है, तो हम repo rate नहीं increase कर देंगे, बलकि हम decrease करेंगे, repo rate decrease करने से, क्या होगा, money supply, बढ़ेगी economy में, लोग, लोग, ज़ादा मातरा में loan लेंगे, क्योंकि कम rate of interest पर loan मिल रहा है, इस तरीके से, economy में, liquidity फैलेगी, और जो, रे बिलकुल growth रुक गई थी, ना, दब गई थी, वो growth वापस उठने लगेगी, isn't that great, I am sure you have understood it, अगला concept, reverse repo rate, इसका बिलकुल उल्टा करता हो, वहाँ पर क्या हो रहा था, I'll show you, यह है reverse repo rate, first situation में, यहाँ पर RBI था, और यहाँ पर banks थे, RBI banks को पैसा दे रहे थे, money दे रहे थे, और banks बदले में collateral दे रहे थे, गिरवी रख रहे थे, अपनी securities, ठीक है, यह draw कर ले ना ठीक है, दूसरी situation, banks जो है, पहले तो यह repo rate में हुआ था, और RBI जो पैसा bank को दे रहे है, bank अपना समान गिरवी रख रहे हैं, bank पैसा वापस लोटा देगा, और समान अपना ले लेगा, वापस अपने instruments को, government securities को ले लेगा, right, in other situation, जिसे हम reverse repo rate कहा रहे हैं, उल्टा है, RBI कहा रहे है, कि अरे bank, तुमारे पास extra पैसा पड़ा है, लाओ, मेरे पास रख दो, give your money to me, बदले मैं, मैं आपके पास government securities, गिरवी पर रखूँँगा, collateral रखूँगा, और आपको मैं इस बारी, जो पैसा आप मेरे पास रख रहे हो, मैं वो पैसा आपको, with interest, जो reverse repo rate है, वो चुकाँगा आपको, आपकी पैसे को जो आपको दिया जा रहे है, वो मैं आपको reverse repo rate के basis पर दूँगा, मतलब if I have taken 100 rupees from you, I will give you 104 rupees back, 4 rupees कमाने का मौका में लेगा, यह है reverse repo rate, नहीं समझ आया, एक और बार बताता हूँ, RBI, banks को बोल रहे हैं, कि bank अपना पैसा RBI के पास लाओ, opposite to what we just saw, RBI को bank पैसा दे दे रहे हैं, ठीक है, RBI पे तो विश्वास है, Central Bank है, RBI बदले में फिर भी अपनी government securities गिरवी रखता है, collateral पे रखता है, जिसमें RBI इस बारी bank को, interest दे रहा है उस पैसे पर, इसे reverse repo rate कहते हैं, दो situation यहां भी हो सकती है, कि हम reverse repo rate को increase कर दे, या हम reverse repo rate को decrease कर दे, two situations can be possible, और यह भी short term का hack instrument, reverse repo rate, यहां पर interest rate अगर बढ़ा दिया जाए, RRR को increase कर दिया जाए, और second option है, RRR को decrease कर दिया जाए, तो इसका impact होगा, तो क्या होगा, अगर reverse repo rate को increase कर दिया, मतलब अगर पहले 4% मिल रहा था, और अब 8% मिलने लगे, तो banks कहां पर पैसा रखेंगे अपना, जनता को loan में देंगे, जहां से वो 8-9% कमा सकते हैं, या वो RBI के पास जमा करा देंगे पैसा, जहां से RBI भी उन्हें 8-9% interest दे रहा है, तो banks कहां जाना चाहेंगे, अरे customer को पहले loan दो, फिर उससे loan recover करो, उसमें भी कुछ विजय माल्या जैसे लोग होते हैं, जो time पर पैसा नहीं लोटाते, तो bank कहेगा, क्यूं इतना हमें अपना दिमाग खराब करना है, सीधा जाके RBI के पास ही रख दो, एंड इस तरीके से RBI, liquidity absorb कर लेता है market से, तो RBI जब R, R, R को, reverse repo rate को increase करता है, banks को RBI से ज़ादा interest मिलता है, banks prefer करते हैं कि वो पैसा RBI को दे, ना की businesses को, ना की public को, ना की जनता को, क्यों? loan ले लिया, वापस नहीं कर रहे हो, non-performing asset बन गए, उधार लेके भूल गए देना, हमारा तो loss हो जाएगा, अले RBI थोड़ी ना भूलेगा, RBI is a safe bet, RBI को दे देते हैं, so whenever RBI wants to decrease money supply, in the market, जब भी RBI चाहेगा, कि जो bank है, वो लोगों को पैसा ना दे, money supply कम हो, money supply कम क्यों करना है, क्योंकि inflation है, जी बहुत जादा, inflation को कम करना है, तब reverse reporate बढ़ा दिया जाएगा, RBI पैसा absorb कर लेगा, banks का, और banks को बोलेगा, कि ये लोग हमसे पैसा, हमसे पैसा ले लो, तो क्या बोला मैंने, एक बार फिर से repeat करता हूँ, RBI ने increase किया, RRR, banks को जादा interest rate मिला, RBI से, banks are now preferring to lend their money to RBI, कि RBI को दे देते हैं, अच्छा return भी मिल रहा है, जनता को loan देने, जितनी यहाँ पर आपकी problem नहीं है, जितना जनता को loan दे कर, you'll have to collect the money, उससे अच्छा है, RBI को दे दो, और आप bank जो है, वो public को या businesses को loan नहीं दे पाएगा, और जब public को या businesses को loan नहीं दे पाएगा, ऐसी situation के अंदर आपको देखने मिलेगा, an increase in the RRR, will decrease the money supply, will decrease the inflation, and ultimately it will bring stability in the economy, clear सबको, दूसरा concept, RRR कम किया, क्यों, क्योंकि money supply बढ़ानी थी, ऐसा कहां हो रहा है, जपैन में हो रहा है, ऐसा कहां हो रहा है, यूरोप में, यूरोपियन कंट्रीज में हो रहा है, अभी फिलाल, वहाँ पे महंगाई थोड़ी बढ़ गई है, वरना आज से 4-5 साल पहले हो रहा था, प्री कोविड पीरेड में हो रहा था, अब तो यूरोप की एकॉनमी थोड़ी हिली हुई है, और महंगाई बढ़ गई है, बट ये सिचुएशन आज से 4-5 साल पहले होता था, कि जपान कहता था, यूरोप कहता था अपने सेंट्रल बैंक को, कि अगर बैंक्स तुमारे पास आएं, पैसा रखने के लिए, उनको बोलना माइनस में इंट्रेस्ट लेंगे, माइनस में इंट्रेस्ट का मतलब है, कि तुम 100 रुपे जमा करा रहे हो, जपान का कोई बैंक है, J1 उसका नाम रखा मैंने, JP1 नाम रखा, और ये जपान का सेंट्रल बैंक, JP1 जाएगा, JCB के पास, केलो साब पैसा, 100 रुपे, जब पैसा वापस कर रहा है, JCP, JP1 को, Japanese Central Bank वापस कर रहा है, Japanese Bank को, तो वो 97, 98 रुपीज वापस करेगा, वो 2 रुपे खुद रख लेगा, नेगिटिव में इंट्रेस्ट दे रहा है, कि तुम्हें जो पैसा जनता को, लोन में देना चाहिए, तुम आ गए हमारे पास रखने के लिए, ये कहां का सेंस है, वैसे ही हमारे देश, जो कि developed हो गए हैं, developed country बन गए हैं, अब जादा development का तो scope है नहीं, हम चाहते हमारे देश की population को लोन मिले, और आप आगए हमारे पास पैसा जमा कराने के लिए, और अगर आप हमारे पास पैसा जमा कराने के लिए आ गए हो, तब आपको ये समझना चाहिए, कि ये पैसा हमारे पास मत जमा कराओ, otherwise हम penalty काट लेंगे, आप दो public को loan में, ताकि हमारे देश और आगे बढ़ सके, हम develop हो चुके हैं, little scope of development is left, बहुत कम scope बचा है, अगर और development चाहिए, तो you will have to pump money in the economy, आपको economy में पैसा बढ़ावा देना होगा, money supply को बढ़ाना होगा, जिससे थोड़ा बहुत inflation बढ़े, price बढ़ें, क्यों, क्योंकि recession की हालत है, तो जब economy recession में होती है, तब आपका RRR reduce किया जाता है, is that clear to you all, ताकि कम interest rate मिले, और bank सोचे, कि RBI को देने से अच्छा है, मैं सीधा जाके customer को ही दे देता हूँ, so, increase in RRR, I have explained, decrease in RRR, I have explained, कि दोनों में होता क्या है clear है is it understood now मैंने बहुत simple भाषा में आपको एक concept समझाए है यह आपका liquidity adjustment facility कहा जाता है LAF इसे कहा जाता है liquidity adjustment facility अब आप कहोगे सर मेरे को पता ही नहीं है कितना rate of interest होता है मैं कहां देखू I'll show you there is a website called rbi.org बहुत simple website है उस पे आप गए आप daily के latest rate of interest देख सकते हो जैसे सबसे पहले policy rates सबसे पहले क्या देखने मिल रहा है policy repo rate कितना देखने मिल रहा है साड़े 6% कितना है repo rate 6.5% rr जिसको हम fixed reverse repo rate कहते हैं कितना है 3.35% as a thumb rule आपको याद रखना है कि repo rate हमेशा जादा होगा rr हमेशा जादा होगा rr के मुकाबले and I'm not talking about the movie I'm talking about reverse repo rate ये बात याद रखिएगा ठीक है न don't start natu natu here I'm not talking about the movie I'm talking about the economic concept ओके आगे बढ़ते हैं and by the way I love the movie rr it was amazing चलो आगे चले सर अब बच्चा पूचा सर rb i को क्या जरूवत है rr rr की reverse repo rate की तो मैंने अभी क्या बताया inflation को control करने के लिए या inflation को increase करने के लिए or decrease करने के लिए money supply को बढ़ाने के लिए घटाने के लिए अभी जो बताया था उसी से interlink करो न हमारे economy में stability बनी रहा है price की stability बनी रहा है यह किसके कंदे पर है it is on the shoulders of rbi इसी लिए तो rbi को यह जिम्मेदारी दी गई है कि manage करें हमारे देश के अंदर कैसे भी हमारे देश के अंदर अलग-अलग instruments के माध्यम से inflation को इसी लिए तो वो repo rate, reverse repo rate जैसे instrument लेकर आए हैं ताकि हमारे देश में manage कर सको limit में रख सको आप inflation को, महंगाई को जरूरत पढ़ने पर बढ़ाओ, जरूरत पढ़ने पर घटाओ clear है, दूसरी बात LAF समझ आ गया, अब हम एक और important concept पे चल रहे हैं इसका नाम है CRR cash, reserve, ratio चलो, let's say कि हमारी economy में कुछ पैसा banks को, और banks को कुछ पैसा जो वो NDTL का प्राप्त कर रहे हैं, if you have not seen the previous lecture, मैंने पहले की classes में बताए है, and I highly request you कि अगर आप ये video देख रहे हो, तो इससे पहले 15 classes हो चुकी है, उनकी भी videos जाके देखो, playlist मैंने telegram पे भी share कर रखी है, फिर से आज कर दूँआ, net demand and time liability, वो पैसा, जो savings account, जो current account जिसको मैं कहता हूँ, current account saving account को कासा, इसको मैं कासा कहता हूँ, current account, saving account current account कौन खोलता है, businessmen खोलते हैं, savings account कौन खोलते हैं, हम deposit कराते हो, FDRD मतब एक bank में हम जैसे ग्रहक जाकर मान लेते हैं 100 करोड रुपे जमा करा रहे हैं तो क्या सारा पैसा bank loan में आगे घुमा दे, नहीं as per the regulations of RBI कुछ पैसा bank को को अपने पास reserve में रखना पड़ता है, कल जाके customer आये, bank का दर्वाजा खट-कट आये, knock knock knock, sir I want my money bank क्या बोलेगा, no money bank से विश्वास और trust ही पूरी तरह erode हो जाएगा विश्वास ही पूरी तरह खतम हो जाएगा और जब विश्वास खतम हुआ तो banks की ओपर trust होना बहुत important होता है, otherwise हम अपना पैसा पास के petrol pump में जाके भरवा लो और इसी तरीके से हमें कुछ cash भी, कुछ पैसा भी reserve में रखना पड़ता है, अब वो दो तरीके से होता है एक होता है cash reserve ratio और एक होता है statutory liquidity ratio पहले हम देख रहे हैं cash reserve ratio, नकद आरक्षित अनुपात इसे हिंदी में कहा जाता है, वो minimum पैसा जो बैंकों को RBI के पास cash में रखना पड़ता है, remember this definition वो पैसा जो की बैंकों को, minimum पैसा जो की बैंकों को RBI के पास, RBI की तिजोरी में cash के अंदर रखना पड़ता है, जो की RBI क्योंकि lender of last resort है, जब कोई काम नहीं आता, तब RBI काम आता है, जब bank किसी financial crisis से जूज रहे, customers को depositors को उनका पैसा लोटाने के लिए, bank के पास पैसा नहीं है RBI कहता है, ये लो, तुमसे CRR इसी लिए रखवाए था so that you can pay back the customers the money which you have taken जनता को उसका पैसा वापस कर सको इसी लिए cash में RBI रखवाता है पैसा bank को से एक और चीज हो सकती, अब देखो जम्मू काश्मीर में, मान लिजे किसी bank का branch है अब वहाँ पर इतनी ठंड पड़ती है ऐसा तो नहीं है कि वहाँ पर हमेशा cash reserve ratio maintain करने के लिए जम्मू कश्मीर से दिल्ली RBI के पास cash भेजा जाए it's very difficult to transport it तो एक और चीज हो सकती है कि bank खुद अपनी branch में खुद अपनी तिजोरी में RBI के बिहाफ पर cash रख ले ठीक है न, ये भी possible है कि bank RBI के बिहाफ पर अपनी तिजोरी में पैसा रख ले, RBI बैंकों पर इतना विश्वास करते हैं, कि उस पैसे को कहीं और खर्चा नहीं जाएगा तो cash reserve ratio वैसे कहा जाता है, books में definition देखने मिलेगी कि RBI के पास रखा जाता है which is true, but banks खुद अपने पास physically से maintain कर सकते हैं, RBI की permission लेने के बाद, अपनी तिजोरी में in any case, RBI की permission ज़रूरी है, तो आप books में जो पढ़ते हो ना यही पढ़ने का मौका मिलता है आपको, कि cash reserve ratio RBI के पास रखा जाता है but for all practical purposes, ये RBI के पास रखा जा सकता है, बैंक अपनी तिजोरी में RBI के बिहाफ पे रख सकते हैं कितना percentage, जितना RBI decide करता है, अगर आज का मैं CRR बताऊं 4.50% है मतलब अगर 100 करोड loan में आ रहे हैं, तो 4.5 करोड रुपीज RBI के पास cash में रखे जाएंगे एक bank के द्वारा ताकि उसे reserve के तोर पे रखा जा सके safely, this is cash reserve ratio clear है, 4.5 चल रहा है, पिछले साल से ये आपका 3 से 15% के बीच में रहता है 3 से 15% के बीच में रहता है अब एक question मन रहा होगा सर कि इसका क्यों use करेगा RBI दो चीज़ां यहाँ पे भी possible है CRR को increase कर दो and CRR को decrease कर दो two things are possible, completely possible अब पहली चीज़ है, CRR को increase कर दो, CRR को increase कर दिया तो क्या होगा कि मान लीज़े, 4.5% था, 10% कर दिया so a bank will have to keep more money in cash with RBI जादा पैसा RBI के पास रखना पड़ेगा, मान लीज़े, 10% कर दिया तो logically जादा पैसा रखना पड़ेगा, इनके पास clear है, is this clear to you all? दूसरी बात cash reserve ratio में आपको ये देखने मिलता है कि अगर cash reserve ratio बढ़ा दिया तो RBI की capacity RBI के दोरा जो bank को cash reserve ratio बढ़ा के दिया है bank की the capacity to give loan will reduce कैसे? क्योंकि अब जनता को कम पैसा loan में दिया जाएगा, cash reserve ratio बढ़ने से, क्योंकि जो पैसा पहले जनता को loan में दिया जा रहा था, वो तिजोरी में बंदगर के रख दिया है, ऐसा कब किया जाएगा? जब economy में inflation high होगा, ऐसा कब किया जाएगा? जब economy में inflation जादा होगा, money supply जादा होगी और इसका impact क्या होगा? कि economy में money supply और inflation घट जाएगा क्यों? क्योंकि अब जादा पैसा बैंकों को तिजोरी में रखना पढ़ रहा है, जनता को वो loan के तौर पे नहीं दे रहे हैं तो RBI इसको use करता है increase करता है, inflation को control करने के लिए, money supply को control करने के लिए, got it दूसरा aspect, cash reserve ratio reduce कब होगा? साड़े 4% से 2% कर देते हैं कब? जब inflation बहुत जादा कम है जब money supply बहुत जादा कम है जब economy बिलकुल recession के हालत में है, जब banks जो है credit creation नहीं कर पारे loan नहीं दे पारे, तब loans जो economy में ज़ादा बड़े हैं, ज़ादा circulate हो, उसको बढ़ावा देने के लिए money supply increase करने के लिए CRR को reduce किया है to increase money supply to increase money supply to deal with recession मन्दी के हालत से दूर जा सके, लोगों को अगर पैसा ज़ादा loan पे मिलेगा business करेंगे, growth होगी देश की, पैसा और circulate होगा economy में, और हमारी country और ज़ादा, growth और तरक्की के रास्ते पर जा सकेगी, money supply और बढ़ेगा, देश recession से बाहर आ सकेगा, these are the two situations with respect to CRR, I hope यह आप सब को clear हो चुका है yes or no the next thing SLR, जो की है तो इससे ही मिलता जुलता यह बात समझा गई, CRR क्या है RBA decreases CRR commercial banks will have more amount available for extending loans to its customers, loan will be cheaper for the customer because of excess supply of credit or loan and money supply will increase and ultimately money supply will increase in the economy money supply बढ़ेगी और recession के हालत कम हो जाएगी recession will decrease जब cash reserve ratio कम किया है clear है, same चीज मैंने आपको बताई है next SLR India में statutory मतलब law होता है वैधानिक वैधानिक तरलता अनुपाद आज 18% चल रहे है और यह 0 से 40% की range के बीच में 0 से 40% की range के बीच में SLR होता है 0 से 40% की range के बीच में ऐसा RBI Act में लिखा गया है इसे statutory liquidity ratio पता है क्यों कहते हैं because RBI Act में ये ratio का concept डाला गया था law को amend करके statutory मतलब by law statutory liquidity ratio इसे कहा चाहता है SLR statutory मतलब by law liquidity मतलब cash में या liquid assets में पैसा invest कर रहे हो उससे जुड़ा हुआ एक ratio है अब concept समझो customers का जो NDTL bank में जा रहे है some percentage of it जो 18% है फिलाल bank को ऐसे instruments में save करना पड़ता है जो liquid है जिनको तुरंथ cash में convert किया रहा सकता है easiest form of liquidity is cash itself अगर मुझे किसी को payment करनी है मुझे पैसा चुकाना है मैं तुरंथ अपने jeb से पैसा निकालूँगा cash दे दूँगा तुरंथ I can pay या मैं एक और चीज कर सकता हूँ मैं बोलूँ कि ये लो gold इसको melt कर लो थोड़ा कम liquid है पर ये भी काफी liquid है या मैं बोल सकता हूँ कि मेरे पास ये bonds पड़े है इनको बेच सकते हो bonds मतलब bonds क्या होते है वो instrument होते है जिनके माद्यम से कोई उधार लेता है किसे आपको पैसा चाहिए मैंने का ये लो पैसा बदले में कुछ return guarantee दो return guarantee जो आपने दी है वो bond है समझा गया आगे financial market पढ़ाऊँगा तब bonds क्या होते है ये भी पढ़ाऊँगा ये बात याद रखेगा तो अब मुद्दे की बात ये है कि SLR statutory liquidatory issue net demand and time liability का जो जनता का वो deposit का amount है जो banks को NDTL का कुछ percentage पैसा banks को maintain करना पड़ता है at any point of time in the form of liquid assets safe and liquid assets cash, gold government securities as per the rules as per the RBI act जिसमें 2007 में बदलाव हुआ banking regulation act जिसमें बदलाव हुआ के 18% NDTL फिलाल रखना है 0 से 40% कि लिमिट है कम से कम 0 हो सकता है maximum 40 हो सकता है अब इसमें आपको SLR maintain करके रखना पड़ता है कौन से instrument में बता दिया अच्छा कौन maintain करता है ये question prelims में बन सकता है कि ये RBI के पास maintain करना पड़ता है नहीं SLR bank itself खुद अपने पास रखता है क्या इस पर interest कमाने का मौका मिलता है हाँ इस पर return मिलता है क्यों government securities या bonds में पैसा लगाओगे तो आपको ब्याज मिलेगा गोल्ड में लगाओगे तो गोल्ड की value बढ़ती है पचास हजार से साट हजार का हो गया साट हजार से सतर हजार का हो गया गोल्ड तो इस पर आपको return भी कमाने का मौका मिलता है क्या यहाँ पर cash रख सकते है रखा जा सकता है बार-बार में यह बात repeat कर रहा हूँ so that you can get a hang of it get a hold of it SLR clear हो गया क्या है अब दो situation है RBI पहली situation में SLR अगर increase कर दे है और दूसरी situation में RBI SLR decrease कर दे अभी 18% है इसे 25% किया रा सकता है hypothetically इसे 5% भी किया रा सकता है hypothetically both situations are possible दोनों चीज़े possible है न अब दोनों में क्या होता है देखो और सुनो ध्यान से पहली situation SLR जहाँ पे आप increase कर दे रहे हो अगर SLR increase कर दिया तो जैसे CRR का concept था वही होगा SLR आपने increase कर दिया 25% कर दिया तो money supply banks के पास कम हो चाएगी क्यों? क्योंकि जादा पैसा तो reserve में रखना पढ़ रहा है cash में और अलग तरीके से बैंकों को अपने पास रखना पढ़ रहा है तो जनता को loan पर देने के लिए पैसा नहीं होगा money supply कम होगी तो इसका impact क्या होगा इससे क्या होगा कि लोग खर्चे कम करेंगे consumption कब करेंगे money supply कम होगी loan जादा high interest rate पर मिलेंगे क्योंकि वैसे पैसा बड़ा limited भूम रहा है economy में जो भी भूम रहा है जो भी loan मिल रहा है वो बड़े high interest rate पर मिल रहा है इस तरीके से आपकी economy के अंदर recession inflation की situation को आप deal कर सकते हैं inflation अगर जादा था money supply अगर जादा थी तो आप उसे control कर पाएंगे on the very other hand अगर RBI decrease करता है SLR को तो अब बैंकों के पास पहले से जादा पैसा पड़ा है जनता को loan में देने का जिससे economy में money supply increase होगी इससे interest rate कम होगा क्योंकि पहले से जादा पैसा जनता को loan में देने के लिए तो कम interest rate पर भी दे सकते हो loans will become cheaper and customers will benefit because of the increased supply of credit money supply ultimately इस तरीके से आपको क्या देखने मिलेगा इस तरीके से क्या impact हो रहा है इस तरीके से आप recession की situation से deal कर पा रहे हो recession की situation को arrest कर पा रहे हो और जो money supply कम होती जा रही थी उसे control कर पा रहे हो money supply जो control हो रही थी उसे money supply जो कम हो रही थी उसे control कर पा रहे हो please remember that ये है concept आपका this is the exact concept is it clear एक question पूछा जाए आपसे एक question पूछते है आपसे open market operation let's have a small question अगर SLR reduce होगा तो क्या money supply ज्यादा होगी और क्या growth ज्यादा होगी yes or no मैंने पूछा अगर SLR कम कर दिया तो क्या money supply बड़ेगी क्या growth बड़ेगी yes or no इसका जवाब दे है बहुत simple question है बहुत straightforward question है आप से बहुत simple question मैंने पूछा है क्या होगा दोनों मैंसे what exactly will happen बताइए what exactly will happen yes this is correct अगर SLR कम किया या CRR भी कम किया money supply बड़ेगी interest rate कम होगा आप और मैं ज्यादा खर्चा कर पाएंगे ज्यादा business में पैसा इंवेस्ट करेंगे और growth बड़ेगी SLR CRR कम होने से growth बढ़ती है देश का output बढ़ता है industries का हम ज्यादा खर्चा कर पाते हैं बिजनेसे ज्यादा खर्चा कर पाते हैं loan लेकर ज्यादा पैसा businesses growth में लगा पाते हैं ये बात आपको याद रखनी है तो ये आपको CRR SLR में फर्क देखने मिला अगर एक question मन जा है means में CRR और SLR में फर्क क्या है तो CRR cash में रखा जाता है RBI के पास रखा जाता है और जिस पे कोई return नहीं मिलता SLR बैंक खुद अपने पास रखता है return भी कमाता है और liquid assets में रखता है cash, gold और government approved securities में है SLR और CRR महंगाई को control करने के लिए use किये जाते हैं इन दोनों को increase और decrease करके हमारे देश में महंगाई को control किया जा सकता है ये concept था next है आपका open market operations खुला बाजार परिचालन जहां पर दो चीज़े होती है एक तरफ RBI buy कर सकता है एक तरफ RBI sell कर सकता है क्या चीज़ buy करेगा क्या चीज़ sell करेगा government securities को किन से buy और sell करेगा banks से schedule commercial banks से जनता के government instruments खरीदे बेचे जा सकते हैं open market operations का use करके basically public open market में न public basis पर कब और कैसे किये जाते हैं और lockdown के दौरान क्या किया गया था ये आपको अब मैं बताने जा रहा हूँ open market operations क्या होता है सबसे पहली बात तो RBI buy करता है Reserve Bank of India government securities अच्छा मज़े की बात बताओ government securities government RBI को बोल कर ही issue करवाती है print करवाती है और फिर वो कोई भी खरीद सकता है आप खरीद सकते हो मैं खरीद सकता हो तो RBI buy कर सकता है scheduled commercial banks और financial institutions के पास जो की instruments पड़े हुए है bonds पड़े हुए है अब एक scheduled commercial bank अपने bond क्यों बेचेगा और RBI क्यों खरीदना चाहेगा RBI कह रहे है कि economy में recession के हालत है मंदी के हालत है ठीक है ना लोगों को loan मिलने ही पा रहे है और bank को हमने बोला कि लोगों को loan दो तो उन्होंने कहा हमारे पास cash है नहीं तो कोई बात नहीं bank को cash RBI दे देगा और बदले में बैंकों से RBI क्या खरीद लेगा इन्ही government securities को खरीद लेगा इसलिए government securities bonds खरीदे जा रहे हैं RBI के द्वारा और बदले में क्या जिया जा रहा है cash दिया जा रहा है क्यों क्योंकि उस cash को public को loan में दिया जाएगा जिससे economy में recession के हालत reduced money supply के हालत दूर होंगे isn't it बहुत simple सा concept था इसी लिए open market operations के tools को use करके whenever there is reduced liquidity in the market और पैसे में market में पैसा बहुत tight है RBI buy कर लेता है securities ताकि market में liquidity बढ़े पैसा बढ़े ये बात आपको याद रखनी है प्लीज इस बात को याद रखेगा second चीज दूसरी बात sell कप करेगा एक बार ये वाला concept भी देख लेते हैं क्योंकि मैंने बता है buy भी किया रा सकता है sell भी किया रा सकता है तो let's see sell कप करेगा RBI sell करता है government securities क्योंकि RBI देख रहा है कि scheduled commercial banks या public institutions के पास बहुत पैसा है और वो पैसा धडले से लोगों को loan में दे रहे हैं जिस वज़े से economy में बहुत ज़्यादा inflation बढ़ता जा रहा है interest rate भी काफी ज़्यादा बढ़ते जा रहे हैं और उस वज़े से लोगों को नुकसान हो रहा है money supply is very high inflation is very high उस situation से लोगों को बचाना है तो bank schedule commercial bank को बोला जाएगा कि ये पैसा मुझे देदो ठाकुर ये cash हमें देदो ठाकुर RBI कहेगा कि सुनो schedule commercial banks please give us the cash which you have the liquidity which you have we will make you an offer which you can't refuse just like godfather हम आपको एक ऐसा offer देंगे जो आप मना नहीं कर सकते जहां पर आपको government securities दी जाएंगी जहां पर आपको government securities provide की जाएंगी और उन government securities पर अच्छा खासा rate of interest कमाने का मौका मिलेगा मतलब अगर तो मुझे एक करोड रुपे दोगे तो मैं तुम्हें एक करोड रुपे की government security दूँगा high interest तुम्हें मिलेगा उस पर और अच्छा होगा it will be worthwhile for you RBI इस basis पर schedule commercial banks को open market operation में sell करता है government security to control the flow of credit money supply बहुत ज़्यादा हो गई है उसे control करने के लिए इंफलेशन बहुत ज़्यादा हो गई है उसे control करने के लिए open market operations का use किया जाता है समझ आगई बात इसी लिए इस concept को इस्तमाल करते हैं this is a very very popular concept open market operations का OMO इसे कहते हैं next point दूसरा point open market operations मैं आपको ये भी समझ आएगा ये भी देखने मिलेगा कि जब भी हम open market operation करते हैं तब हम economy को stabilize करने की कोशिश करते हैं कोविड के दौरान भी needed it कोविड के दौरान क्या किया होगा खुद logic लगाओ मैं बहुत simple तुमसे discussion कर रहा हूँ covid में क्या हुआ हम सब घर पे बंद थे हमारे पास पैसा नहीं था खर्चने के लिए और उस time पे भारत सरकार ने कहा कि schedule commercial banks you will have to lend more to the people आपको और पैसा लोगों को देना होगा बैंकों ने का सर पैसा ही नहीं हमारे पास लोग business activity कम कर रहे हैं कर नहीं पा रहे हैं तो हम कहां से देंगे पैसा RBI ने कहा फिकर not देखो अपने government securities मुझे बेच दो ये लोग cash cash दो public को public उससे खर्चा करेगी और public जब खर्चा करेगी पब्लिक जब इसको खर्चेगी अल्टिमेटली money circulation economy में बढ़ेगा और economy जो recession के हालत में आ गई है उससे बाहर आ सकेगी and that is why we did open market operation अब इसमें LTRO और TLTRO का concept है जो कि हम अगले lecture में in the next topic पढ़ने जा रहे हैं I hope this is clear to all of you सबसे पहली बात तो हमने monetary policy में दो तरीके के instrument पढ़े थे quantitative and qualitative instrument दो तरीके के instrument होते हैं normally quantitative instrument में economic quantity जो loan दिये जा रहे हैं indirectly affect होती है और qualitative instruments में भी कुछ-कुछ चीज़े होती है जो हम आज discuss कर लेंगे सबसे पहली बात in the instrument of monetary policy topic हम आपके CRR, SLR का topic कर चुके हैं हमने last class में आपके साथ repo rate, reverse repo rate पढ़ा था, open market operation पढ़ा था और monetary policy के topic को basic से complete करा दिया था, monetary policy का use क्या है, क्या objective होते है, ये सारी बाते बताई थी, expansionary, contractionary, monetary policy, ठीक है न, अब उसके आगे बढ़ते हुए, हम आज पढ़ेंगे bank rate क्या होता है, bank rate वो rate of interest होता है, जिस पर RBI आपको loan provide करता है, bank rate long term के लिए होता है, ये बाकी सारे rate of interest से अलग इसलिए, क्योंकि ये long term के लिए आपको देखने मिलता है, bank rate वो rate of interest होता है, जो long term के लिए आपको दिया जाता है, RBI decide करता है, कि banks किस rate of interest पर जनता को loan देग घर खरीदना चाते हो, गाड़ी खरीदना चाते हो, तो RBI बैंकों को rate of interest बताएगा, जिस पर बैंक पैसा ले सकते है, RBI से, और ultimately उस पैसे को जनता को लोन पर दे सकते हैं, यह क्या है, यह है आपका एक quantitative instrument, जो कि RBI के power area के अंदर आता है, जो कि RBI decide गरता है, RBI जरूरत पढ हैंगे, जरूरत पढ़ने पर increase का मतलब क्या है, increase का मतलब ही है, कि माल लिजे, महंगाई बहुत बढ़ चुकी है, economy में, और क्योंकि महंगाई बहुत जादा बढ़ चुकी है, उसे control करने के लिए, RBI interest rate बढ़ाएगा, increase करेगा, और जब RBI interest rate increase करेगा, तो क्या होगा, कि existing loan महंगे हो जाएंगे, existing loan महंगे हो जाएंगे, तो क्या होगा, लोग कम loan ले पाएंगे, loan का dispersal कम होगा, क्योंकि obviously इनसान अफोड नहीं कर पाएगा, loan कम disbers होगे तो क्या होगा, लोग के पास जो पैसा हाथ में circulate हो रहा था, वो कम हो जाएगा, मतलब money supply reduce हो जाएगी, औ और money supply reduce होई, पैसे का circulation reduce हुआ, तो क्या होगा, ultimately उससे economy में growth कम हो जाएगी, economy में development थोड़ा slow हो जाएगा, महंगाई भी control में आ जाएगी, पढ़िए कि growth कम हो जाएगी, अच्छा इसका अगर उल्टा होता, अगर interest rate कम हो जाता, तो loan आपके लिए लेना काफी cheaper, काफी अस असान पढ़ जाता, आप असानी से loan ले पाते, जादा मात्रा में loan लेते, तो money supply बढ़ती, money supply बढ़ती, तो जादा पैसा market में circulate होता, जो पैसा आप, अब तक बैंकों के पास बंद पढ़ा था, वो आपके हाथ में आएगा, अब आप उसका क्या करोगे, आप उसे business में लगाओगे, आप खर्चे करोगे, अपनी जरुवतें पूरी करोगे, जब आप अपनी जरुवतें पूरी करोगे, उसके एसाब से आपको देखने मिलेगा, वेन्यू, फुल्फिल योर नीड्स, उस एसाब से आपको देखने मिलेगा, कि जब bank rate कम किया गया, तो आप recession से लड़ पाए, मंदी के हालाद से लड़ पाए, तेको recession में लोगों के हाथ में पैसा नहीं है, और आप वही problem दूर कर रहे हो, लोगों के हाथ में पैसा प्रोवाइड करके, सस्ते rate of interest पर, कम rate of interest पर, loan प्रोवाइड करके, और जब कम rate of interest पर, loan प्रोवाइड कर रहे हो, तो जादा से जादा लोगों को लोगों का benefit मिल पा रहा है बहुत सीधी सी बात बता रहा हूँ आपको बिल्कुल basic बात बता रहा हूँ प्लीज रिमेंबर देट next अगला आपको देखने मिलेगा कि open market operation bank rate ये मैंने बता दिया CRR, SLR मैंने बता दिया repo rate, reverse repo rate बता दिया bank rate में ही एक concept होता है marginal cost of lending rate जो की 2016 के बाद से बदलाव आया है अब marginal cost का मतलब समझो ये pen है इसका दाम है 100 rupees अगर factory में इसके बाद भी कोई pen produce होता और वो 105 रुपे का produce होता तो ये marginal cost होती कि अगले unit की cost ऐसे ही loan दिया जा रहा है अभी 6% rate of interest पर मान लीज़े अगर इसके अलावा आप किसी को loan देना चाहते है और loan का rate of interest 7% है तो उसे marginal cost of loan कहेंगे मतलब loan देने की और loan देने की और पैसा देने की extra cost marginal cost जो उठानी पड़ रही है technical meaning ये है दूसरी बार आपको देखने मिलेगा marginal cost of lending rate का मतलब ये है कि जब आप जनता को loan देते है bank public को loan दे रही है ठीक है ना अब bank क्या rate of interest चार्ज करें मान लिजे आपने loan लिया था 5 साल पहले तब rate of interest था 10% 5 साल पहले 5 years ago आज आ गया है 8% rate of interest तो आपके इसाब से आपको किस rate of interest पर पैसा वापस करना चाहिए 10% पर जिस पर आपने originally लिया था क्योंकि उस time पर 10% होता था rate of interest या 8% पर जिस पर आज available है normally कौन से पर लेना आपके लिए suitable रहेगा आपके लिए suitable रहेगा 8% जो latest चल रहे है और RBI भी कहता है कि RBI अगर monetary policy में मौदरिक नीती में बदलाव करता है rate of interest में change करता है तो उसका benefit आपको क्यों ना मिले है आपको भी मिलना चाहिए RBI क्या कर रहे है देश की situation के इसाब से interest rate चेंज कर रहे है क्या RBI कह रहे है अरे देश में तो बड़ी मंदी है बड़े recession के हालत है लोगों के पास पैसा भी नहीं है तो जो पहले से जादा rate of interest चुका रहे है उन लोगों के पास तो savings ही नहीं हो पाएंगी क्योंकि उन्हें higher rate of interest पर पैसा देना पड़ रहे है जिस पर उन्होंने ओरिजनली 10% 12% जिस पर लोन लिया था पर आज जब RBI ने rate of interest कम कर दिये ताकि recession या मंदी के हालात से बाहर निकल सको ताकि कम rate of interest पर लोन ले सको 8% पर लोन ले सको आपको अगर ये benefit दिया जाए अगर आपको ये benefit दिया जाना है तो आप ये बात समझ लीजे कि आपको जो lower rate of interest है उस पर ही लोन का benefit लेना होगा तभी तो recession से दूर भाग पाओगे तभी तो जादा जेब में pocket में पैसा बढ़ेगा मनी supply बढ़ेगी इसलिए RVA कहता है कि monetary policy transmission आप तक होना चाहिए कि monetary policy आप तक पहुंच सके आपको इसका benefit मिल सके monetary policy transition आप तक होना चाहिए ठीक है ना अगर monetary policy transition होगा तभी जाकर आपको देखने मिलेगा in that situation only कोई भी country तरक्की कर सकेगा कम rate of interest पर उनके लोगों को उनकी जनता को उनकी population को loan मिल सकेगा कम rate of interest पर उनको loan मिल सकेगा bank से तो ये जो बात मैं समझारों बार-बार repeat तरहा हूँ वो इतनी simple है कि marginal cost of lending rate latest loan का rate होता है rate of interest होता है जहाँ पर RBI कई बारी rate of interest कम कर देता है क्योंकि recession से मंदी के हालत से जूज सके मंदी के हालत से भारा सके लोगों को loan मिले लोग business करें पैसा कमाए growth बड़े देश की development बड़े देश की अगर RBI ऐसा चाता है growth और development को इस तरीके से बढ़ाना चाता है growth और development इस तरीके से grow हो उसके लिए आपको latest rate of interest पर loan देना होगा जो कि MCLR के basis पर दिया रा सकता है वरना पहले होता था base rate का concept जिस rate of interest पर originally आपको loan दिया है वही जिन्दगी बर चलता रहेगा अरे आपने 12% पर loan लिया हो आज 6% आगया हो तो आप क्यों ही 12% पर चुका होगे जो latest amount है उस पर चुका होगे अच्छा पैसा जो है money is an intangible thing पैसा कोई समान की तरह नहीं है कि अगर ये एक लाग का आपने pen खरीदा तो आपको एक लाग रुपे ही वापस करने है money के जो assigned rate of interest है वो up down होता रहता है change होता रहता है as per the economic situation कि देश में बहुत ज़्यादा recession होगा तो interest rate कम कर दिया जाएगा देश में बहुत ज़्यादा महंगाई होगी तो interest rate बढ़ा दिया जाएगा तो यह तो situation to situation vary कर रहा है तो इसलिए rate of interest आपका दो तरीके से हो सकता है तो floating और एक fixed अब इन दोनों का मतलब क्या होता है floating का और fixed का मतलब क्या होता है floating मतलब पानी के ओपर कोई चीज तैरती है तो उसे floating कहते है ऐसी rate of interest जो आगे पीछे नहीं आएगा यह rate of interest fixed रहेगा तो जब हम बात करते हैं MCLR की marginal cost of lending rate में आपको latest rate of interest पर जो latest rate of interest चल रहा है उस पर loan दिया जाता है ऐसा RBI का कहना है कि latest fund के जिस basis पर fund मिल रहा है उस basis पर जनता को loan दो ताकि जनता को as per the economic situation as per the economic timing जो सित्ति है जो समय है उसके इसाब से loan दिया जा सके उसके इसाब से उस इस context में loan दिया जा सके एक और बात मैं आपको एक और चीज दिखाना चाहता हूँ कि MCLR और जो पहले base rate होता था क्योंकि पहले काफी changes हुए है prime lending rate होता था base rate होता था फिर अभी MCLR आ गया अब MCLR में भी बदलाव किया गया है external benchmark rate आ गया तो क्या है तो कुछ कहानी इस प्रकार है कि पहले आपका base rate होता था मतलब इतने minimum rate of interest पर loan दिया जाता था जिसको base rate कहते है minimum rate of interest पर loan दिया जाता था base rate revise होता था हर तीन-तीन महीने में जहां पर originally cost of funds क्या थे मतलब जैसे आपने loan लिया 8% तो bank को RBI ने 8% पर लोन दिया फिर bank ने उस पर 4% अपना commission लगाया bank का commission हो गया और फिर bank ने आपको 12% rate of interest पर loan दिया फिर bank ने आपको 12% rate of interest पर loan दिया 8% किसने चार्ज किया 8% चार्ज किया RBI ने bank को पैसा देने में 4% किसने चार्ज किया 4% चार्ज किया खुद bank ने क्योंकि उसको भी तो अपने खर्चे निकालने स्टाफ की सैलरी देनी है इंटरनेट का खर्चा बिडली पानी का खर्चा तो 12% पर आपको लोन मिला बट आज ये 8% जो RBI जिस रेट पर लोन देता है ये घट कर 6% आ गया है तो 6 प्लस 4 के साब से आप से अब 10% चार्ज होना चाहिए बट अभी भी आप पुराने rate of interest को जो average cost of funds है कि पहले जो पैसा RBI से लिया गया था उसकी cost है अगर आप उसी basis पर चलाओगे तो आज भी 12% पर ही लोन दिया जाएगा तो इसी लिए ये average cost of funds का concept बिल्कुल भी अच्छा नहीं है क्योंकि आप पुराने cost पर ही पुराने rate of interest पर ही लोन दे रहे हो जबकि RBI अपनी policy में change भी create कर चुका है अपनी policy में बदलाव ला चुका है तो RBI जब खुद से बदलाव ला दिया है तो आप क्यों नहीं change कर रहे हो आपको change करनी जरूरत है change करनी important है आपके लिए इसके अलावा MCLR में ही तो है कि अब latest funds के rate को मतलब latest अगर 6% तो मिल रहा है latest rate of interest आपका marginal cost of fund की category में आएगा please remember that marginal cost of fund की category में आएगा RBI ने ये MCLR को follow करना शुरू किया है हमारे देश के अंदर 2019 के बाद से टेक्निकली तो 2016 के अंदर ही हमने इसको methodology को इंडिया में ला दिया था MCLR के माध्यम से हम latest rate of interest पर लोगों को सबसे अच्छे और सबसे lowest rate of interest पर लोन देने की कोशिश करते हैं ताकि हमारी economy में credit of take हो सके credit of take का मतलब है कि उधार बढ़ सके लोग उधार ले सके तो 2016 से ये concept शुरू हुआ इंडिया के अंदर जिसने पुराने base rate के structure को change कर दिया उससे पहले prime lending rate होता था पहले आपका PLR होता था prime lending rate फिर base rate होने लगा फिर अब MCLR है और अब MCLR के बाद भी external benchmark rate आ चुका है अब आपका होगे ये external benchmark rate है तो है क्या external benchmark rate का मतलब है external benchmark rate का मतलब है वो rate of interest जो कि किसी external चीज के basis पर decide हो रहे है अभी फिलाल repo rate को base माना जाता है repo rate को base माना जाता है repo rate short term interest rate है मतलब अगर आज आपको loan 9.5% पर मिल रहा है floating ले रहे हो कल जाके repo rate कम हुआ तो 8% भी हो सकता है 8.5% भी हो सकता है 7% भी हो सकता है इसी तरीके से आगे जाके कभी 7% rate of interest पे loan लेते हो तो वो बढ़कर 10% भी हो सकता है क्यों क्योंकि repo rate बढ़ेगा जैसे अभी repo rate 6.5 चल रहा है अभी repo rate 6.5 चल रहा है अगर आप ट्रैक कर रहे है repo repo rate के increase, decrease को तो पिछले दो साल से बहुत जादा repo rate के अंदर fluctuation चल रहा है repo rate ऊपर नीचे होता रहता है तो अगर आप ट्रैक कर रहे हो पिछले जैसे repo rate को fluctuate किया गया बढ़ाया घटाया गया repo rate का trend इस प्रकार रहा कि शुरुवात में repo rate इंडिया में घटाय गया था फिर repo rate इंडिया में अचानक से बढ़ाने लगे जैसे पहला data set जो मैं आपको दिखा रहा हूं उसमें आपको साफ दिखे देगा कि repo rate पहले 2018 में 6% था फिर उसे reduce करकर 4.40% पर लाया गया कोविड लॉकडाउन के दौरान अपने सबसे lowest पर अपने सबसे कम rate of interest पर लाया गया सबसे lowest rate of interest पर लाया गया और उसके बाद consistently तबसे repo rate बढ़ा है इंडिया के अंदर तबसे consistently repo rate increase हुआ है ग्रो हुआ है तो 4% से grow होते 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 आज ये साड़े 6% पर आ गया है every year consistently repo rate has been increased has increased in the past one year और सो एक से डिर साल में लगातार ये साड़े 6% पर ला दिया गया बढ़ा के बढ़ा बढ़ा के increase करकर के ताकि हमारी economy में बढ़ती हुई महंगाई को रोका जा सके ये बात सबको I think clear होगी नहीं clear होई है ग्राफ के माध्यम से दिखाता हूँ कि शुरुवात में जो चीज 4% पर थी April 2022 में उसको और फ्रीज कर दिया है कि इसके ऊपर नहीं बढ़ाएंगे वरना लोग के लिए लोन लेना बड़ा महंगा हो जाएगा तो लोग जो लोन लेना चाहते हैं वह अफोर्ड ही नहीं कर पाएंगे तो देश चलेगा कैसे आगे खुद ही सोचिए तो चलेगा कैसे आगे मतब अब लीजे कि अगर रेपो रेट ऐसे लगातार बढ़ाते गया हैं तो उसके पीछे का रीजन यह रहा है कि इंडिया में कोविड के बाद महंगाई अचानक से बढ़ी सरकार बहुत खर्चा कर रही थी कोविड में उसका नेगेटिव इंपक्ट यह हुआ कि सरकार ने बह देख रहे हो शुरुआत में सरकार ने रेपो रेट घटाया 6% था 2018 में उसे कम करकर 2022 तक 4% लाए पहले घटाया फिर घटाने के बाद वापस बढ़ा दिया यह क्या सेंस बनाती है चीज़ एकॉनमिक्स इसी को तो कहते है यही तो कॉम्प्लेक्स की कॉम्प्लेक्सिटी है डाट रेपो रेट कम करने के बावजूत अकॉर्डिंग टू दा सिटूइशन हमने बढ़ा है पहले क्या हो रहा था पहले हमारी एकॉनमी कोविट से थोड़े समय पहले रिसेशनरी ट्रेंड देख रही थी इंडिया में गाडियां बिकनी कम हो गई थी इंडिया में मकान बिकने कम हो गए थे प्रोडक्शन कम हो रहा था इंडिया में एक बड़ी इंफ्रास्ट्रक्चर कंपनी है आई एल एफ एस इंफ्रास्ट्रक्चर लीजिंग फैनैंशल सर्वेसे वो क्राइसिस में चली गई थी और देश रिसेशन के हालत में जा रहा था लोग लोन तो ले रहे थे पर वापस नहीं चुका रहे थे जिसे हम कहते हैं एन पी ए नॉन परफॉर्मिंग ऐसेट लोड़न ले रहे थे वापस नहीं चुका रहे थे तो देश रिसेशन के हालत में जा रह था उस चाइम पर रैपोरेट को कम किया पर जब कोविड आ अचानक से और इक से अगर हमारा floating rate of interest है वो भी change हुआ, मैंने खुद 7% पे loan लिया था, आज मुझे 9.5% देना पड़ रहा है क्यों? क्योंकि floating था तब से repo बढ़ गया है और आज सारे rate of interest external benchmark rate से link दोते हैं जरूरी नहीं है, external benchmark से repo rate हो, और भी कुछ हो सकता है बट हम जान बूचके repo rate से आज RBI link करके बैठा है RBI न, इस ते हमारे देश में monetary policy control कर पाता है बाकी calculation कैसे होता है जी, base rate है MCLR का, MCLR में marginal cost of funds, मतलब जिस rate of interest पे आपको पैसा मिल रहा है जैसे 5% RBI इस rate of interest पे पैसा दे रही है पांच परसेंट तो चार्ज करो गई tenor premium tenor premium का मतलब कितने tenor के लिए loan ले रहे हो, 5 साल के लिए, 10 साल के लिए, 20 साल के लिए, ये change होता रहता है as per the situation, tenor premium it changes according to the situation जिसे हम tenor premium कहते है tenor या tenor premium एक ही बात है, मतलब sum ऐसे related है sum ऐसे जुड़ा हुआ है इसलिए इसको tenor premium कहते है अब इसके लावा, tenor premium के लावा आपको third category देखने मिल रहे है operating expense, bank के खुद के खर्चे, bank आपको loan देने में काफी खर्चे करता है, staff की salary, उनके खर्चे अलग-अलग होते हैं, तो basically जो staff salary खर्चे overheads हैं, वो सब काटने के बाद, जो आपसे पैसा charge किया जाएगा, वो उसमें काट दिया जाता है उसमें जोड लिया जाता है, long term loans may have a higher premium long term loans may have a higher cost, administrative cost, तो उन पे ज़्यादा administrative cost charge होती है तो ये bank के दोरा जो banking activity करने में पैसा अब जा रहे ना, उससे related है, salary देना वो सब उससे related है ठीक है ना, tenure premium का मतलब बेटा, वो premium जो की MCLR में जोड़ा जाता है loan के term समय से जोड़ा हुआ, कितने समय के लिए loan लिया है long term loans have a higher premium, विकुस उसमें risk जादा होता है, आपने 20 साल का loan ले लिया, 10 साल के बाद खुदाना खासता आपको कुछ हो गया, तो मेरा पैसा तो वापस नहीं आएगा ना, तो इसलिए long term loans में risk जादा होता है इसलिए उस पर पैसा भी आप जादा charge करते हो ये बात याद रखेगा, तो ये tenure premium या tenor premium कहते हैं simple था, मुश्किल नहीं था आप इसको difficult मत मानिएगा ठीक है न, इसके लवा अब हम अगला concept देख रहे है marginal standing facility देखो, bank को पैसा चाहिए होता है CRR, SLR maintain करने के लिए, पर क्या है bank थोड़ा irresponsible हो गया और bank ने जान बूच कर जो हमारे CRR, SLR जैसे जो requirements होती है margin की, उनको पूरा नहीं किया, या by mistake या by innocence, उन requirements को पूरा नहीं किया, अब कल सुब़ bank खुलेगा, और RBI के ये guidelines है कि bank के पास हर समय, SLR और CRR के अंदर जो पैसा बोला गया है, उतना होना ही होना चाहिए अगर हर समय, हर टाइम पर उतना पैसा होना ही चाहिए अगर in case आप के पास पैसा नहीं होगा, bank के पास पैसा नहीं होगा, तो bank खुल देगा, लोग आईएंगे कि हमारा पैसा वापस करो, चलो मानलो आप सुबह सुबह का टाइम है, जा रहे हो अपने bank में और बोल रहे हो कि मुझे 50,000 रुपे निकालने है, bank के दे no cash available तो आप कहोगे कि यार इस bank में में मेरे को पैसा डालना है, आप कहोगे मैं इस bank से पैसा तुरंत withdraw कर रहा हो and I am just going to some other bank उस bank में विश्वास कम होगा, उस bank में आपका trust break हो जाएगा, उस bank पर आपका trust टूट जाएगा इसी लिए तो आपको क्या है, रातो रात पैसे का इंतिजाम करना पड़ेगा, जिसको मैं अंग्रेजी में इसी चीज़ को बोलू, राते रात पैसे पर, अब कौन मदद करेगा, जिसका कोई नहीं, उसका RBI है यारो, RBI बैंकों का सच्छा साथी है यारो, RBI को lender of the last resort कहा जाता है, जब कोई मदद के लिए नहीं आता, तब RBI मदद के लिए आता है, तो marginal standing facility एक ऐसा emergency प्रावधान है, सुनो ध्यान से question बनेगा, emergency window है, एक bank के लिए, जिसमें bank RBI से emergency purpose पर पैसा ले सकती है, जब bank की liquidity, interbank liquidity, bank की खुद की liquidity, पूरी तरह खतम हो जाती है, cash नहीं होता, पैसे की कमी होती है, जनता आईगी पैसा निकालने, आप चुका नहीं पाऊगे, ये हो सकता है, कि आपने जरूरत से ज़्यादा लोगों को loan दे दिये, कि एक हाथ customer से पैसा आता था, दूसरे हाथ आपने loan पे चड़ा दिया, ज़्यादा पैसा कमाने के लिए, अब लालच तो कर लिया, ज़्यादा पैसा loan पे दे दिया, पर कल उनने शरारत करी है, तुमने गलत काम किया है, तो तुमारे पर ट्रस्ट RBI का ब्रेक होता है, बैंक पर ट्रस्ट ब्रेक होता है, तो बैंक पर penalty भी लगाती है ये एक emergency measure है, RBI मदद इसले कर रही है कि बैंक डूब ना जाए, fail ना हो जाए, क्योंकि देखो, मैं गया बैंक, मैंने का पैसा दो, उन्होंने का है नी, मैं सारे रिष्टेदारों में, सारे WhatsApp ग्रूप में, वो और WhatsApp पे, Facebook पे, Twitter पे, Instagram पे, हर जगे circulate कर देंगे, कि देखो कैसा बैंक है, हम अपना पैसा लेने जा रहे हैं, और हमारा ही पैसा वापस नहीं कर रहा है, हाई बताओ, ऐसे करते हैं हम चुगली, कि हम अपना पैसा वापस मांगने जा रहे हैं, बैंक कहा रहे नहीं देंगे, नहीं दे सकते, पैसा नहीं है, तो कितना trusty road होगा, तो लोग जा जाकर बैंक से सारा पैसा निकाल लेंगे, और वो बैंक खतम, बरबाद, खतम, गया, फिनिश, इसी लिए, pardon me, इसी लिए marginal standing facility आया है, RBI scheme को लेकर आया है, ताकि 2011-12 से हमारे देश में ये लेकर आया गया, ताकि हमारे देश के अंदर, एक economic stability banking sector में बनी रहे, emergency में पैसा चाहिए, RBI दे देगा, तो this MSF program was started in the year 2011-12, एक penalty rate of interest है, पीनल rate of interest है, जिस पर bank पैसा बॉरू कर सकते है, RBI से, when they are completely exhausted of all money, कि कहीं से उधार भी नहीं मिल पा रहा, पैसा लाएं तो कहां से लाएं, कहीं से उधार भी नहीं मिल पा रहा है, तो MSF जो है, वो banks को allow करता है, to borrow money with an interest rate above the repo rate, अब ये बात क्या है, मैंने क्या बोला, they allow the bank to borrow, उधार ले सकते हो, borrow कर सकते हो, at an interest rate more than repo rate, MSF पर पैसा, आप जो लेते हो, वो repo rate से जाधा होता है, आप एक दिन के लिए पैसा ले रहे हो, इतने सारे instrument पढ़े हैं, उनमें से कौन सा instrument short term के लिए पढ़ा था, repo rate, एक साल से कम के लिए, repo rate मान लीजिए, 6% चल रहा है, मान लीजिए, MSF 6.25%, 6.5% चार्ज किया जाएगा, यह 0.25 यह 0.5 extra क्यों किया है, short term के लिए पैसा दिया है, तो short term जितना ही होना चाहिए था ना, इतना जाधा क्यों है, क्योंकि आपको इतना जाधा rate of interest इसलिए दिया गया है, क्योंकि आपने गलत किया है, आपने अपने पैसे का खयाल नहीं रखा, इंटर बैंक लिक्विडिटी खतम हो गई, और रात और रात लिक्विडिटी चाहिए, पैसा चाहिए, RBI दे रहा है, तो penalty तो चार्ज करे गई, तो एक्स्टा चार्ज किया जा रहा है, वो penalty है, MSF हमेशा रेपो रेट से इसलिए जाधा देखने मिलता है, इसको marginal standing facility, स्थ कीमान्त स्थाई सुविधा कहा चाता है, ये बात क्लियर है, I don't think किसी को भी ये concept मुश्किल लगा होगा, ये मेरी guarantee है, किसी को भी concept मुश्किल नहीं लगा होगा, MSF का, कब से आ रहा है, 2011-12 से आ रहा है, क्या होता है, बैंक पैसा बोरो करते हैं, RBI से, अचा बैंक क्या है, बिल्कुल, बिल्कुल और बिल्कुल, ऐसी थोड़ी ना बैंकों को पैसा दे दिया रहता है, बैंक, RBI के आगे, अपने instruments, अपनी securities गिर्वी रखते हैं, येस, banks, they borrow money, overnight, रात और रात के लिए पैसा इखटा करते हैं, बट हां, उन्हें अपनी securities, अपने documents, अपने government securities हो गए, या जो भी pledge करने के लिए, जो भी गिर्वी रखने के लिए, RBI security कह रहा है, वो रखते हैं, गिर्वी रखते हैं, और उनको repo rate से जाधा rate of interest देना पड़ता है, ये बात ध्यान रखेगा, repo rate से जाधा, normally अलग-अलग books में आपको देखने मिलता है, कि repo rate से 1% जाधा हो होना चाहिए, मतब रेपोरेट अगर 5% है, तो ये 6% होगा, नॉर्मली ना, बुक्स में आपको देखने मिलता है, ये अलग-अलग books में देखने मिलता है, पहले ऐसा होता था, आज ऐसा नहीं है बिलकुल भी, एक बात बताओ, आज आप जाके, अगर देखोगे, MSF कितना है, 6.75% है, कितना है, 6.75%, आज के टाइम में, मैं आज का बता रहूँ, सुबह-सुबह मैंने देखा था, 6.75%, ये आज का current rate of interest है, MSF का, और आज का repo rate कितना है, आज का repo rate है, 6.5%, तो जो किताबों में लिखा है, कि MSF हमेशा repo के 1% उपर होगा, वो कहां से सच हुआ, ये है 6.75%, और ये है 6.75%, दोनों में फर्क है, कहां से सच हुआ, it is a lie, lie नहीं है, system अलग होता था, पहले, आज system चेंज हो चुका है, एक permanent चीज है कि MSF हमेशा, policy repo rate से जादा होगा, क्यों, policy repo rate भी short term है, ये भी short term है, ठीक है, but normal situation में policy repo rate यूज होता है, और emergency situation में MSF यूज होता ह है, तो emergency के लिए penalty तो देनी पड़ेगी ना बाबा, सीज़सी बात है, MSF आपको समझ गए कितना होता है, normally ये जो bank का NDTL है, NDTL मतलब, bank ने जो जनता से total deposit प्राप्त करें, मानलो, 1000 करोड के, उसका 1% होता है, maximum, एक बार में इतना पैसा लिया जा सकता है, मतलब, 10 करोड र 10 CR, 1% of NDTL, ये आपको याद रखना है, question बनेगा exam में, और मुझे पूरी guarantee है, कि तुम योधा हो, you will solve it, I am not trying to motivate you, the hard work which I have put, जो मैंने content में उतारा है आपके लिए, वो आपको ये चीज समझने में help करेगा, सबको ये बात समझ आ रही होगी, I hope, ठीक है ना, तो अब इतनी बात समझ लो, non-performing, कोई चीज perform नहीं कर पा रही, मतलब कोई चीज किसी तरफ से आपको return नहीं मिल पा रहा है, ठीक है, अगर एक bulb fuse हो जाता है, आप कहा रहो कि ये bulb non-performing बन गया है, मतलब अब ये जल नहीं पा रहा है, इसी तरीके से ऐसे लोग जो की loan ले ले लेते हैं economics accounts के अंदर, balance sheet के अंदर, किसी के पास कितनी संपत्ती है, ये देखा जाता है, कितने assets हैं, जैसे for example, मेरे पास mobile phone है, वो मेरा asset है, अब वही mobile phone में आपको use करने के लिए दे दू, तो आपके लिए वो liability हो गई, उधार है, आपने उधार लिया है, जो आपको वापस करना हो होगा, तो asset और liability इस प्रकार आपके concepts होते है, economics में, अब ये बात समझ लो, कि मेरे पास जो मेरे bank account में पैसा पढ़ा है, इसको निकाल के मैं कभी भी खर्च सकता हूँ, जो deposit है, वो मेरा asset है, और मैं अगर bank से loan लेता हूँ, तो वो मेरी liability है, क्योंकि चुकाना पढ़ेगा है, जनता से bank को वापस भी तो करना पड़ेगा, आप गए SBI के अंदर आपने पैसा जमा कराया, कभी भी जाकर निकाल भी तो सकते हो, दूसरी बात, आपको देखने मिलेगा, bank में हम जो पैसा जमा कराते हैं, वो हमारे लिए एक फाइदे की चीज़ है, asset है, पर bank के लिए वो एक तरीके से, deposit liability है, हम जो loan लेते हैं, bank से, वो loan assets होते है, bank के लिए, loan assets होते है, संपत्ती होती है, bank के लिए, तो NPAs are loans and advances where borrowers are not paying back their money, NPA क्या होता है, non-performing asset, कि वो loan जो लोगों ने लिया हुआ है, जो पैसा वापस नहीं चुका रहे होना, NPA कहते है, मतलब आपने loan ल का time गुजर चुका है, 91 days तक, आप उसे NPA नहीं कहोगे, 91 days पूरा होते ही, तीन महीने का समय पूरा होते ही, आप कहोगे कि देखो, पैसा उदर से वापस नहीं आया, जिसने loan लिया है, उसे वो पैसा वापस नहीं कर रहा, bank को पैसा वापस नहीं मिल पा रहा, इसलिए, य एक non-performing asset है, यह एक NPA है, non-performing asset है, अब 91 days तक पैसा वापस नहीं मिलता, तो bank भी कोशिश करता है, कि recover कर सके, शान्ती से, अदवाइस, bank का तो एक loss है न, bank ने loan दिया है, और जनता वापस चुकाने तयार हो नहीं रहा, इसलिए bank के लिए, तो एक टेज़ा, loss proposition, loss situation, तो आ उन्हें regular किष्ट है, regular interest और premium जो principal amount है, interest amount है, वो मिलता रहे, EMI आप चुकाते रहो bank को लगातार, इसलिए bank तो चाहते है, that you pay the money, आप उन्हें लगातार पैसे दे सको, अब NPA's को bad loan भी कहा जाता है, क्या कहा जाता है, bad loan, please remember that, what do you mean by bad loan, loan which is not recovering, which is not coming to you, bank जो पैसा recover नहीं क कहते है, कि 91 days से जादा का time हो गया, और पैसा वापस नहीं आ रहा है, तो आपको ये भी बात समझ आएगी, कि इस तरीके से हमारे देश में transparency बड़े, इस तरीके से हमारे देश के अंदर banks और जादा powerful हो, इसके लिए कोशिश आप करते हो, कि banks के अंदर financial position improve करने की, better करने क जहां पर loan recover करो timely basis पर, ताकि ये non-performing asset की problem ना आए, अब RBI ने, आपको देखने मिलेगा, इंडिया के अंदर loan recovery के लिए कई सारे programs, कई सारी schemes, कई सारी initiative चला रखे है, NPA की problem को दूर करने के लिए, but first we have to understand why is it such a big concern, क्योंकि ये mains में आपसे पूछा जा सकता है, आपसे mains exam म है, आज जो NPA problem है, कितनी बड़ी है, क्या scale पर वो problem है, और कैसे banking system को weak करती है, ऐसा question बन सकता है, I am assuming, कि सवाल इस प्रकार बन सकता है, सबसे पहले तो ये पूचा जाएगा, कि इंडिया के अंदर banking sector के challenges क्या-क्या है, तो सबसे बड़ा challenge ही है, कि आपका bank loan तो दे देता ह वो repay नहीं हो, पाता उधार तो ले लेते हैं, वो bad loan बन जाता है, तो सबसे पहली problem है, bad loan की, लोग ले तो लेते हैं, पर वापस नहीं करते हैं, और क्या problem है, दूसरी problem है, banks के पास उतना capital नहीं है, capital adequacy ratio नहीं follow कर पा रहे हैं, मतलब basically, हर bank के पास कुछ पैसा होना चाहिए even after giving loan, जो की bank के पास capital या पूंजी के तौर पर पढ़ा है, मतलब bank अगर हम जैसे ग्रहाकों से 100 करोड रुपे का deposit ले रहे हैं, तो और उसमें से 70 करोड रुपे का deposit आगे लोगों को loan पे दे दे रहे हैं, तो bank भी तो खुद पैसा तिजोरी में रखेगा, क्योंकि कल जाक विजयमालिया जैसे लोग भी होते हैं, जो विचार क्वाइट risky, तो risky लोगों को loan दे रहा है, तो bank को अगर risky लोगों को loan दे रहा है, जहां से return भी बहुत अच्छा मिल सकता है, profit भी बहुत अच्छा मिल सकता है, क्योंकि उनसे higher interest rate चार्ज किया रहाता है, तो अगर risky होगे, क्या ही option है आपके पास, तो risky assets, जब risky loans होते हैं, उनके लिए कुछ पैसा reserve में रखना पड़ता है, और वो reserve में रखा हुआ पैसा, capital adequacy ratio कहा जाता है, capital adequacy ratio वो ratio होता है, जो आपका bank maintain करके रखता है, जान मूचकर अपने पास reserve में पैसा, ताकि risky assets, risky loans से खुद को पचा सके, आपको ये भी समझ आएगा, कि इंडिया में capital adequacy ratio पूरा नहीं है, कई सारे bank को के पास, इसलिए छोटे छोटे bank को को merge कर दिया, जोड दिया, और बड़े bank इंडिया में बना दिये गए, तो कैसे इंडिया के अंदर changes आ रहे हैं, वो हम आने वाले topics में भी रहेंगे, capital adequacy ratio पूर है इंडिया में, जिसका मतलब है कि कितना पैसा bank को अपने पास रखना पड़ता है, to meet its various obligations, reserve में रखना पड़ता है, ताकि depositors का interest protected रहे, ताकि bank stable रहे, ताकि bank पूरा effectiveness और efficiency से काम कर सके, पैसा ही नहीं होगा, तो bank तो बंद हो जाएगा, बरबाद हो banks के अंदर उतने efficient नहीं देखने मिलते, जितने private sector के अंदर होते हैं, अब ये आपको लग रहा होगा, कि सर, आप तो ऐसे सरकारी बैंकों के employees को गलत बोल रहे हो, लोग तो joke भी बनाते हैं कि SBI के lunch time ही चलता रहता, ये joke सर सही नहीं है, ये बाते सही नहीं है, मैं generalize नहीं banks में सरकारी बैंकों में नहीं हो पाती है, मैं सबकी बात नहीं कर रहा, but few people are not able to adopt to the changing technology, सीधी सी बात है, तो employees खुद को change नहीं कर पारे, वो work culture change नहीं हो पारा, ठीक है ना, वो bureaucratic structure change नहीं हो पारा, इस वज़े से government banks भी आपको loss में बीच में देखने मिले हैं, इसकी एक ब वो element तो होता ही है, वो भी change होता जा रहा है, तो मैं please गलती से कोई ये बात ना समझे, कि मैं public sector bank के employees को कुछ गलत कह रहा हूँ, मैं general term नहीं बता रहा हूँ, मैं बता रहा हूँ कि कोई चीज होती है problem, उसकी वाज़े से issue क्या हो रहा है, next point आपको ये भी देखने मिलेगा Indian banks के पास जो पैसा जमा होता है, कई बार foreign exchange भी जमा होता है, foreign currency भी जमा होती है, और foreign currency market में fluctuation की वज़े से, रुपे और dollar के rate में बदलाव की वज़े से, Indian banks कई बारी potentially loss भी उठाते हैं, उन्हें नुकसान भी उठाना पड़ता है, इसके इलावा, companyya जो loan लेकर बैठी है, काफी सारी companyya अपना पैसा नहीं चुका पाती है, banks ने कई बार risky proposition, risk लेकर loan दिये होते हैं, या corruption से loan दिये होते हैं, अब विजय मालिया जी कहीं जब सवाल उठता है, कि उनको loan कैसे मिल गया, लोगों ने कहा कि इनको तो loan मिलना ही नहीं चाहे थे, इनकी credit worthiness थी नहीं, है, कि इस पर अगर कोई scam हो गया, या non-performing asset बन गया, अगर इसका return नहीं आया, तो हमारी नौकरी खत्रे में आ जाएगी, तो एक तरफ आपको initiative की कमी देखने मिलती है, delay देखने मिलता है, और एक तरफ आपको देखने मिलता है, कि ब्रष्टा चार है loan देने की तरीके में political compromise भी होता है, कई बारी political pressure भी होता है, कई बारी loan approval देने में, सरकार से कई बारी pressure आता है approval देने में, तो यह ना effectiveness और efficiency को खतरे में डालते हैं, इसलिए banking sector जो की बहुत important है, बैंकिंग सेक्टर के कितने बड़े function है, banking sector इंडिया में व्यापार को बढ़ावा देने में अद करता है, trade को बढ़ावा देने में मदद करता है, loans देकर, priority sector lending करता है, अब आप पूछेंगे priority sector lending क्या होता है, PSL का मतलब है, कि अगर bank 100 रुपे लोन में दे रहा है, bank अगर 100 रुपे लोन में चड़ाएगा, तो उसमें से 40 रुपे, 40 रुपीज, bank को priority sector के ऊपर खर्चनी ह होगी, 40 रुपीज priority sector के भले के लिए खर्चना होगा, ये बात याद रखनी है, अब आप इतनी बात समझ गए कि इंडिया के अंदर banks कितने important है, priority sector मतलब गरीब जनता को schedule caste, schedule tribe, महिलाएं, females, छोटे businesses, MSME, micro, small, medium, enterprises, इनकी भलाई के लिए, कौन है हमारे सामने, हमारे सामने ये public sector banks है, private sector क्यों ही देगा गरीबों को loan, valuable sections को loan, किसानों को loan, small scale industries को, क्यों ही देगा, उसका क्या profit है private bank का, private bank तो उन लोगों को देगा ना, जिनकी pay करने की capacity है, सरकारी bank तभी आगे आएंगे, public sector banks, nationalized banks तभी आगे आएंगे, कि वो जाकर loan provide कर सके, priority sector को, देश में हमार देश के अंदर अलग-अलग service provide करें, कि एक जगे से दूसरी देगा, पैसा transfer कर सको, loan ले सको, savings जमा करा सको, आप अपनी जिंदगी की कमाई bank में डाल रहे हो, तो विश्वास तो होना जरूरी है या नहीं है, money transfer में मदद करें, जल्दी से quickly money transfer हो, तो banks इसी लिए बहुत ज ज़्यादा जरूरी है, इसलिए तो हमारे देश के अंदर 12 सरकारी bank और 22 private bank फिलाल exist करते हैं, इंडिया के अंदर 12 public sector banks, 22 private sector banks, 46 foreign banks फिलाल exist करते हैं, किस reason की वैसे, because द्यादी life line of Indian economy, बहुत important role play कर रहे हैं, हमारे देश की economy growth को बढ़ावा देने के लिए, पर जैसे life line है, इ banking sector के अंदर, banking system के अंदर, non performing asset के साब से देखने मिलेगी, कि अगर मैं आपको 2019-20 का, आज से 3-4 साल पहले का data बताओं, तो इंडिया के banking sector में बहुत बड़ी problem थी, covid से पहले का समय, जहां पर public sector bank, सरकारी bankों में इतने जादा loans, NPA बनते जा रहे थे, मतलब आपको nearly 10% की 10% loan जो दिये हैं, वो वापस नहीं आ रहे, लोग चुका नहीं रहे हैं, किस्ते हैं उसकी, 91 days से जादा समय हो गया है, और लोग अपने installments और EMI पे ही नहीं कर रहे, oh my god, इतनी बड़ी problem थी 2019-20 में, RBI ने कहा है, how did we let this happen, इस हालत में, इस सूरत हाल में हम किस प्रकार पानमी कि इख बात समझो, मैं हूँ, मेरे जैसे करोडों लोग है, हम जा रहे हैं, बैंक में पैसा जमा करा रहे हैं, कि बैंक में आपने अपनी जिन्दगी की कमाई रख दी, वो बैंक आगे loan में दे रहे है, बैंक के पास loan का पैसा आनी रहा, और मैं जाकी कहला है, कि मेर के लोन देते हैं, वहां से पैसा आता है उसको अगे लोन देते हैं, इसे कहते हैं credit creation या credit expansion, credit का मतलब उधार, creation का मतलब economy में पैसा उधार बढ़ रहा है, increase हो रहा है, expand होना है, money multiply हो रहा है, loan multiply हो रहा है, एक जगे से क्रेरे, इस तरीके से पैसा होता रहता रहता observation में मनी घूंचा रहता ह्यां, तो सर्कूलेट हो रहा है वह रुके ना जैसे शरीर में खून का सर्कूलेशन होता रहता है न 창्वांप की आपके ओो तरीके की नसरह हैं occupied यूंद rifार यह कि एक दिल से बाकी organ तक ले जा रही है और एक बाकी organ से दिल तक ला रही है तो दोनों को अपना-पना काम है इसी तरीके से पूरा circulation हो रहा है पैसे का भी circulation इसलिए important है पूरी economy में एक जगे से आये फिर दूसी जगे जाएगा money multiply होता जाएगा credit expansion होता जाएगा तो बस इतनी बात आपक performing asset 10% से जाधा हो गया सरकारी बैंक को ने सबसे जाधा मार जेली इस चीज़ की हमारे देश में 2019 का ही अगर डेटा दूँ 1.58 lakh करोड रूपीज के insolvency proceeding शुरू करे कि तुम पैसा नहीं चुका पारे हो कोई बात नहीं आओ कोट में settlement करते हैं तुम जितना पैसा दे दोग है आप वो लेने की कोशिश करोगे इसे कहा जाएगा insolvency proceedings यह बात याद रखेगा insolvency proceedings के जितना पैसा निकल गया जितना पैसा recover हो गया उतना अच्छा है 1.58 lakh करोड की insolvency proceedings 2019 में डिसेंबर महिने में शुरू करी कोविट से पहले का time period बता रहा हूँ जहां पर एक और बट मैंने आपको 100 रुपे लोन दिया आपने कहा महीने के बाग की मेरे पास 100 रुपे भी नहीं है चुकाने के लिए मेरा दिवालिया निकल गया है आप एक काम करो मुझसे 70 रुपे ले लो और भूल जाओ बाकी पैसा भूल जाओ recover हो गया आपका पैसा मान लेना मेरे से और पैसा आपको नहीं मिल पाएगा तो तीस रुपे का लॉस हुआ मैंने का चलो तीस रुपे का डिसकाउंट दे रहा हूं अटली सतर तो आएगा सेवेंटी तो आएगा तो दिस इज अ हेर कट दी अमाउंट विचा एम फोर गोइंग जो मैं जाने दे रहा हूं जो मैं रिकाबर नहीं कर पा रहा हूं वह ओ गया हेर कट और हेर कट पूवाइड किया भारत सरकार ने पब्लिक सेक्टर बैंक के केस में बहुत ज़्यादा देना पड़ा बहुत नुक्सान जेलना पड़ा पड़ दीरे दीरे हमारे public sector banks इंडिया में recover कर पाए हैं और अगर आप recent trend देखोगे सरकारी बैंकों में NPS बहुत कम हो गए हैं, in fact public sector banks में कम और private sector bankों में जाधा हो गए हैं उसका reason यह है कि एक तो international level पर इतनी instability चल रही है, Ukraine, Russia, war में इतनी जाधा problems चल रही है उसकी वैसे global slowdown देखने मिल रहा है, दूसरी बात project शुरू तो हो जा रहे हैं, जैसे एक building बनना है, 100 करोड की building बन रही है एक property, real estate की company ने बोला कि मैं यहाँ पर flat बनाऊंगा, building बनाऊंगा, building बनानी शुरू तो करी, बट कुछ समय के बाद, जब जो project cost है वो बढ़ गई, इटों की cost बढ़ गई, cement की cost बढ़ गई, रेती की cost बढ़ गई, अलग-अलग चीजों की cost बढ़ गई, अब जब चीज बैंक से loan लिया है, वो loan चुका नहीं पा रही है, building बन जाती, फ्लाट बिक जाते, पैसे आ जाते, loan चुका देते, पर कुछ भी नहीं हो पा रहा है, इस वज़े से dent लग गया है, loan servicing के अंदर, loan नहीं वापस चुका पारे, service नहीं कर पारे, दे नहीं पारे, और इस बैंक्स ने अपने लालच के लिए अपने फाइदे के लिए ना आओ देखा ना ताओ देखा प्राइविट बैंकों ने लोन देना शुरू किया और खास्तोर पर ऐसे लोगों को जिनकी हैसियत नहीं थी लोन लेने की कि उने बिखा दिखा के कि सर ऐसा है लोनलो कम इंटरेस्ट मिलेगा फायदा यह आपका यह एक घर है कोई बात है उस घर को गिर्वी रख़दो उस पर और लोन लेलो लोन पर लोन लेलो वाउ इस तरीके से कितने इंसिदेंट्स इंडिया में देखने मिले है जहां पर पे प इसके अलावा कुछ लोग तो साब बोल देते हैं मुकर जाते हैं कि हम नहीं चुकाएंगे ऐसे लोगों को economic offender कहते हैं कुछ लोग तो इंडिया छोड़के भाग जाते हैं उन लोगों को fugitive economic offender कहते हैं बेटा इतना content आपको कोई भी YouTube channel UPSC का even paid classes में भी नहीं मिल पाता है सिर्फ जो study IQ और मैं आपको provide कर रहा हूं so please be attentive and listen to everything and just a small request please like this video also तो fugitive economic offender वो लोग होते हैं जो economic offense की हैं पैसा ले लिया वापस चुका नहीं रहे और भगोड़े हो गए भगोड़ा होता है Fugitive तो ऐसे कई लोग है इंडिया में जो कह रहे हैं हम Willful Default हैं जी हम तो पैसा नहीं दे पाएंगे हम तो अपनी इच्छा से कह रहे हैं कि मैं आपको आपका पैसा वापस नहीं कर पाऊंगा मेरी हैसियत ही नहीं है ऐसे लोगों को WD कहा जाता है Willful Default विलफुल मतलब अपनी इच्छा से और डिफॉल्टर मतलब जो डिफॉल्ट कर दे रहा है जो लोन नहीं चुका रहा है जो पैसा नहीं दे पा रहा इनकी संख्या इंडिया में बढ़ती जा रही है विलफुल डिफॉल्टर होना एक बड़ी प्रॉब्लम है यह अमारे बैंकिंग सिस्टेम का एक करेंट प्रॉब्लम है फिर करप्शन तो एक इशू है इस वज़े से सरकारी बैंकों में एक टाइम पे बहुत ज़्यादा था अब वो प्राइवेट बैंकों में जादा हो गया है इसके इलावा अब NPA मैंने आपको बोला NPA का मतलब है 91 days तक आपको आपका पैसा नहीं मिल पा रहा है आपको पैसा जो लोन में दी है वो आपस नहीं मिल पा रहा है ये agriculture के लिए थोड़ा अलग concept होता है agriculture में दो crop season देखे रहते हैं दो फसलों के season देखे रहते हैं करभी और खरीफ की फसलोती है ना तो उनके दो season देखे रहते हैं कि कोई loan है उसकी ना principle amount ना इंस्टॉल्मेंट ना इंट्रेस्ट चुकाया गया है कोई किस्त चुकाई नहीं गई है दो crop season हो गया है तो तब मान लिया जाता है कि वो agriculture loan अब NPA हो गया है इसके इलावा अगर कोई ऐसी फसल है जिसे साथ महीने आठ महीने कई बार नौ महीने भी लगते हैं उगाने के लिए तो उनके लिए आपका एक crop season देखा जाता है विकॉस इसमें time लगता है उनको उगाने के लिए उसके अंदर आपको काफी time bear करना पड़ता है तो वहाँ पर एक crop season को NPA मानते हैं इसके इलावा NPA की एक और category है देखो अगर 0 से 0 तो टेकनिकली नहीं होगा अगर एक दिन से 30 दिन का time बीत जाए आपने loan नहीं चुकाया तो आपको bank एक special category में रखता है SMA 0 SMA की full form है special mention account कि आपका नाम specially mention हो जाता है कि देखो यह चुका नहीं पा रहा है इसको call करके बोलो कि भई क्या हो गया किस्त क्यूं नहीं दे रहे हो अपनी तो call आने लगती है कि सर प्लीज आपका loan due पड़ा है प्लीज पे कर दीजिए at the earliest वनना सर पेनल्टी लग जाएगी आप पर फिर second category है जी आपका 31 to 60 days 31 to 60 days में आपको SMA 1 कहा जाता है special mention account category 1 की में आपको रखा जाता है SMA 1 में आपको इसलिए रखा जाता है कि आपने 31 days से 60 days का time हो गया है अपना पैसा नहीं लोटाया calls और बढ़ जाती है बैंक कहता है कि सर क्या बात हो गई क्यों आप पैसा नहीं चुका रहे हो what is the problem प्लीज चुका दो third category है जी 61 से 90 days की जिसे हम कहते है SMA 2 यह category में आपको call करकर करके बताया जाता है कि NPA declare हो जाओगे non performing asset आपका track record खराब हो जाएगा आपकी credit worthiness खराब हो जाएगी तो आपको यह देखने मिलता है कि इस तरीके से जब कहा जाता है कि credit worthiness खराब हो जाएगी आपका track record खराब हो जाएगा तो आपको ultimately इस time पर force किया जाता है मजबूर किया जाता है कि अपना पैसा लोटा दो अपना पैसा दे दो तो आपको जो बात समझ आती है वो यही है कि force करने के लिए लोगों को कि पैसा लोटा दिया जाए to force to ask you to pay इसी लिए आपको इन अलग-अलग accounts में किया जाता है औ SM1 में है और SM2 में है ताकि RBI भी उस चीज़ को actively review करता रहे RBI का काम है economic stability बनाये रखना देश में तो क्या वो करेगा नहीं अच्छा सर 91 days हो गए सर पूरे चलो कोई बात नहीं 91 होता ही आप NPA declare हो जाओ गया और NPA तो एक general statement है जैसे for example एक cricketer cricketer है वो एक general statement है पर वो batsman ह या baller है या fielder है यह देखना जरूरी है ना वैसे तो batsman या baller ही हो सकते हो आप पर एक cricketer को cricketer का होगे तो एक loan जो 91 days से जादा समय हो गया और पैसा वापस नहीं आ रहा वो NPA है बट उसमें भी वरगी करन है उसमें भी division है 91 days से 12 महीने तक का समय हो चुका है क्या बोला एक substandard asset हो क्या बोला मैंने 91 days से 12 महीने तक का समय हो चुका है 91 days से एक साल तक आपको substandard asset कहा जाता है second doubtful asset 12 महीने से जादा समय हो गया अरे भीया क्या पता पैसा लोटा भी पाओ ना लोटा पाओ ऐसे case में आपको doubtful asset कहा जाता है where there is no surety कि आपसे पैसा आएगा भी या नहीं आएगा there is no guarantee there is no surety कुछ उमीद ही नहीं है कि दे सको तो दे दोगे नहीं दे सके तो नहीं दे पाओ गे और अगर 12 महीने से जादा समय हो चुका है और बैंक ने तो पूरी ही उमीद छोड़ दी और बोला कि अब इससे पैसा नहीं आएगा मान लो बैंक ने 100 रुप कर पा रहे है। 60 रुपे का बैंक का लॉस हो गया कोई बात नहीं बैंक मान लेगा कि 40 रुपए आ गये आ गये बाकी पैसा लॉस में गया और उसे बैंक डिक्लेर कर देगा लॉस एसेट यह अलग कैटेगरी होती है क्वेशन मने गा एक्जाम में लॉस एसेट किसको कहते ह होती है जहां पर एक asset जहां पर एक आपको लोन देखने मिलता है asset मतलब bank के लिए asset loan होता है ना loan देखने मिलता है जो कि एक साल से जादा समय का हो चुका है पैसा वापस आनी रहा और उमीद छोड़ दी है और bank ने legally bank के accountants होते हैं bank के chartered accountants bank के auditors होते हैं वो कहते हैं कि अब उमीद छोड़ दो अब नहीं आएगा इससे पैसा वापस तो accounts में दिखाने के लिए जानमूच के उस person को total loans जो दिये थे आपने उनमेंस कर दिया जाता है मतलब मान लो bank एक हजार करोड के लोन दिया है अलग-अलग लोगों को जिसमेंसे एक इनसान जिसने दो करोड का लोन लिया था वो वापस नहीं चुका पा रहा उनको वो एक हजार करोड की लिस्ट से हटा दिया जाएगा जो पैसा आया ठीक है मान लिया cash recover हो गया जो नहीं आया उसको loss में छो कर दिया जाएगा accounts में और अब वो दो करोड का asset खसा खतम अब सिर्व 998 करोड का asset दिखेगा इसलिए इसे loss asset कहा जाता है loss asset declare करना पड़ता है कि जी अब loss हो गया अब उमीद छोड़ दिया अब खतम हो गया we are not expecting that we will receive anything यह कौन सज़ेस करता है bank खुद सज़ेस करता है जिसमें bank के internal या external auditor या bank में RBI inspection करे और RBI कहें कि देखो 4 साल से तो पैसा आया नहीं अब आएगा नहीं इसको loss declare कर दो उस time पर उसको loss declare कर दिया जाता है उसको write-off कर दिया जाता है उसको हटा दिया जाता है accounts में हटाने को कहते हैं write-off कर देना उसको write-off कर दिया जाते है clear है India में NPA crisis का संकट अब थोड़ा control में आया वरना 2008 के बाद NPA धीरे-धीरे बड़े है 2008 में 2.3% था 2017 में आने वाले 10 सालों में ये बढ़कर 9.3% हो गया इवन ये 10% की लिमिट ब्रीच करा पर दीरे दीरे देश में रिफॉर्म आएं कई सारे सुधार आएं और हमने इंडिया के अंदर रिकवरी करी इन नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स की शुरुवात में 85% NPA तो सरकारी बैंक होगे थे reason में आपको बता चुका हूँ पर दीरे दीरे वो 10 लाग करोड से भी जादा की राशी के नॉन परफॉर्मिंग एसेट कम हुए है अब गवर्मेंट सेक्टर का NPS के अंदर contribution काफी कम हुआ है तो यह सारी बात थी बाकिया आपके लिए मैंने mains का एक question बन सकता है reasons behind rising NPA इसके उपर पूरा एक write-up दिया हुआ है वही बात बताईए कि business fail होते जा रहे हैं bank ने loan तो ले लिए थे पर अब वापस चुका नहीं पा रहे हैं कई सारे start-ups हैं जो start-ups शुरू तो हुए थे बहुत जादा एक project के साथ बहुत बड़े project के साथ कि हम तरक्की करेंगे यह करेंगे number one बनेगे और आज वो start-ups जूपते जा रहे हैं उनने काम करने वाए लोगों को नौकरी से निकाल दिये जा रहे हैं कई सारे लोग willful defaulter है जी वो पैसा वापस नहीं कर रहे हैं वो हेरा फेरी कर रहे हैं गोल माल है भई कुछ गोल माल है some people are misappropriating taking money and going out of India जिस वह से आपको NPS बड़े हुए देखने मिलते हैं कई लोग तो ऐसे they have borrowed but they are not using for the intended purpose agriculture में होता है लोग दिखाते हैं कि हम किसान खेती है खेती करने के लिए लोन ले रहे हैं और लोन इस्तमाल कहीं और कर लिया जाता है कई बार लोन का पैसे का सही इस्तमाल नहीं किया जाता नशा करने में खर्च दिया जाता है इस वरे से non-performing asset की संख्या बढ़ती है कई बार लोन लेकर बच्चों की शादी करी जाती है खास तोर पर बेटियों की शादी दिखावे के साथ अरे जब economic standard उतना high नहीं है तो दिखावा क्यों करना है people do it, this end up spending lots of rupees, lakhs of rupees crores on their marriage on the marriage of their daughters and sons तो बहुत बड़ी problem है उसके इलावा bank भी regularly monitor नहीं करता था यह SMA0, SMA1, SMA2 क्यों बना है RBI आप इतना active क्यों हुआ है RBI ने इंडिया में पूरी तरह review करना prompt corrective action framework के तहरत क्यों शुरू किया अभी मैं बताऊंगा आपको prompt corrective action, prompt मतलब जल्दी से corrective मतलब correct कर सको, action इसलिए किया है, क्योंकि problems हमारी economy है, बहुत बड़े level पर चल रही थी कई सारी नकली कंपनिया बनाई जाती थी जिनका काम ही होता था, bank से loan लेने का पर उसे वापस नहीं चुकाने का उन्हें लगता था कि bank as it is maaf कर देता है, कुछ समय के बाद तो हम loan ले लेते हैं और पैसा वापस नहीं करेंगे, इस वाज़े से इंडिया में आपको problems देखने मिली, अच्छा एक बहुत बड़ी problem है, जिसको economic survey ने point out किया था, economic survey सरकार का एक document होता है, जिसका नाम है twin balance sheet problem twin balance sheet problem मतलब कि कंपनिया जो loan लेती है वो भी loan नहीं चुका पा रही है, उनकी balance sheet में भी problem है, क्योंकि कंपनियों के पास खुद पैसा नहीं आ पा रहा महंगाई बढ़ने की वज़े से, कोविड lockdown की वज़े से, economic losses की वज़े से, कई सारे projects अठके हुए हैं, जैसे building बनाने का मैं कहरो, building बनाने के लिए project शुरू तो हुए है पर builder ने लालच में क्या किया, जो loan लिया, उससे वो building complete नहीं करी, एक और project बनाना शुरू कर दिया, ताकि और project बेच कर पैसा कमा सके, अब वही project पूरा नहीं हो पा रहा, लोग कहरे हैं, हमारा पैसा refund करो, court कहरी है इनका पैसा refund करो, तो दूसरा project कैसे खतम होगा, और पैसे वो दोनों project के लिए लेके बैठे हैं, लोग flat पहली book करके बैठे हैं, पर builder deliver करने ही रहे, अगर आप noida, greater noida में आओगे कभी, ऐसे कितने ही आपको example देखने मिलेंगे, ghost buildings, building बनी पड़ी हैं, लोग आनी रहे हैं, रहने के लिए, case चल रहे हैं ठीक है, एक building तो last year गिराई भी गई थी, illegal construction होने की वज़े से, तो बस मुद्दे की बात इतनी सी है, twin balance sheet problem इंडिया के अंदर आपको देखने मिलते हैं, दोनों तरफ problem है, bank की balance sheet में भी और company की balance sheet में भी company ओने हैसियत से जादा loan ले रखा है bank को ने हैसियत से जादा loan दे रखा है, जिस वज़े से दोनों को आप problem का सामना करना पढ़ रहा है, NPS बढ़ते जा रहे हैं अब problem इस वएसे यह हो रही है कि bad loans, ऐसे loans जो को वापस नहीं आ पारे, NPS वापस नहीं आ पारे, वो बढ़ते जा रहे हैं, अच्छा construction cost कोई कम थोड़ी ना हो रही है, आपको क्या लग रहा है अब आने वाले time में वो building जो अटकी पड़ी है वो पूरी बन जाएगी, कैसे बन जाएगी construction cost तो अपने आप बढ़ती जा रही है 2010 में जो construction cost होती थी एक eat आती थी, और आज एक eat आती है दोनों के rate में जमीन आसमान का फर्क है सीमेंट के rate में जमीन आसमान का फर्क है पहले अगर कोई घर 40 lakhs कब बन जाता था आज उसमें बनने में 60 lakh लग रहे हैं ये मेरे सामने के example है 60-60 lakh रुपे लग रहे हैं, 70 lakh रुपे लग रहे हैं जो 10 साल पहले 40 lakh रुपे लगते थे ऐसा क्यों हो रहा है यही तो reason है कि आपकी construction cost इतनी बढ़ गई है इतनी escalate हो गई है और सुनो global political risk ये Ukraine Russia war solution बताओ ना, problem तो हमें समझ आ गया banks और companies को cooperate करना होगा, जहांपे bank को companies के साथ बैट कर, क्या पैसा चुका पा रहे हैं अगर हम आपको थोड़ा सवर पैसा देदें तो क्या आपका project चल सकता है जैसे project है, 90% पूरा हो गया 10% अटका पड़ा है तो मतलब अगर थोड़ा पैसा दे दिया project पूरा हो गया, तो वो चल पड़ेगा इसे कहते है, viability gap funding कि कि कितना viable है, viable मतलब कितना आपको पैसा नहीं दिया जाएगा पर हाँ, अगर आपको project आगे चल सकता है तो viability gap प्रोवाइड करके viability gap को बिल्ड करने के लिए funding प्रोवाइड करके पैसा दे दिया जाएगा जैसे आप एक घर बना रहे हो आपको एक करोड रुपे बनाने में लगे पर क्या हुआ कि आपको आसी लाग रुपे का इंतिजाम हुआ, construction शुरू करी 20 लाग नहीं है, और project अच्छा है, पूरा हो सकता है तो बैंक के पास जाओगे, बैंक कहेगा ठीक है project तो पूरा होई जाएगा, पैसे तो तुम कमा ही लोगे ये लोग 20 लाग और, इसे कहते है liability gap funding, ये बात याद रखेगा, बाकी RBI कोशिश करी रहा था बीच में कि जादा से जादा सस्ते rate पर loan मिले, वो तो देश में महंगाई इतनी बढ़ गए, इसलिए RBI को rate of interest बढ़ाना पड़ा, वरना RBI ने खूब कोशिश करी है हमारे देश के अंदर investments को बढ़ावा देने के लिए, सरकार के कहने पर, factory हो में जादा manufacturing हो businessman को जादा loan मिले, व्यापारियों को व्यापार करने के लिए पैसा मिले और हमारे देश में खर्चा बढ़े, जिससे GDP ग्रो करे, बट problem ही आई है, कि कई बार क्या होता है, कि किसी चीज़ को जलाते लडाते आपके खुद हाथ जल जाते हैं, RBI economic growth को बढ़ाते बढ़ाते ये महंगाई बढ़ा दिया, और इस वज़े से इंडिया में हमें महंगाई control करने के लिए, inflation rate को control करने के लिए interest rate बढ़ाने पड़े, तो आज भी problem ये बढ़ रही है, धीरे-धीरे, NPA की अगर इसको control पूरी तरह नहीं किया गया, सबसे बड़ी बात है, कि अगर आप 2000 के बाद की picture देखोगे, सन 2000 के बाद से, तो इंडिया ना development के रास्ते पर जाने लगा था, इंडिया के अंदर बहुत लोगों ने लोन लेना शुरू किया, business बूम हो रहा था, सबसे बड़ा reason था, इंडिया एक hub बन गया, foreign investment का, इंडिया के अंदर बहुत ज़दा foreign investment आने लगी थी, we became one of the highest receiver of foreign investment, बल्कि इंडिया की company, दुनिया के बाकी देशों के मुकाबले, जादा percentage profit कमा पा रही थी, workers को दबा के hire किया जा रहा था, लोगों की salary भी बढ़ती जा रही थी, वरना 30-40,000 की normal salary होती थी एक time पर, आज 1,500,000 रुपे average salary मानी जा रही है, ऐसा क्यूं है, इसलिए है कि आपको ये देखने मिल रहा है, कि जादा से जादा inflation बढ़ा, महिंगाई बढ़ा, इंडिया में growth होई companies की, उन्होंने लोगों को जादा salary देनी शुरू करी, talented लोगों को जादा पैसा मिलना शुरू किया, और business से शुरू हुए, नए नए project शुरू हुए, करोणों की value के, तो उस time पर credit boom आया, सब ने loan लिया, पर उसके बाद loan चुकाने की जब हैसियत नहीं बची, 2008 में US के अंदर जो economic crisis हाता है, उसके बाद से 2008 में अमेरिका में एक बड़ा संकट आया, लोग loan तो ले ले थे, पर loan वापस चुका नहीं पारे थे, लोगों ने loan ले लेकर ले लेकर घर खरीदे, घरों की किष्टें चुकाई, घरों के installments पे करते थे, एक time ऐसा आया, कि लोग installment चुकाने लाइक बचे नहीं, और अमेरिका के अंदर home loan bubble बनने लगा, मतलब एक ऐसे crisis बनने लगा, कि लोग home loan चुकान नहीं पारे हैं, और उनसे घर चीन लिया जाता था, अब तुम घर की किष्ट नहीं दे पारे हो, और उस घर में रह रहे हो, bank कहां रहने देगा आपको, bank आपको घर से निकाल देगा, लोग सडकों पे आ गए, लोगों की नौकरी यहां चली गए, इस वएसे वो loan नहीं दे पारे थे, और वो सडकों पे भी आ गए, तो नौकरी भी नहीं है, सडकों पे रहने के लिए मजबूर होना पड़ रहा है, और वो अमेरिका का संकट, क्योंकि अमेरिकन बैंक्स आज पूरी दुनिया में है, अमेरिका की एकॉनमी पूरी दुनिया से connected है, इंडिया के अंदर बेंगलूरू, पूने, गुरुगराम, नॉड़ा में कहां से कंपनी आती है, अमेरिका और यूरोप की कंपनी आती है, वो यहाँ पर आके अपना business शुरू करती है अगर वहाँ पर अमेरिका में crisis होगी तो उसका impact यहाँ पर भी तो आएगा तो इंडिया में global financial crisis शुरू हुई इंडिया में नहीं global level पर crisis शुरू ही बट इंडिया में मैंने क्या कहा आग को बुजाते बुजाते हाथ तो जल जाता है और आग आपस में जितनी भी चीजें होती है पास में उनको भी जला देती है तो इसलिए इंडिया भी इस लपट में इस problem में आ गया वीवर और से जंगल काटना पड़ेगा तो environment को protect करने के लिए clearance नहीं दी जाती थी आपको रोड भी चाहिए और आप चाहते हो कि वहां पे जंगल भी हो तो दोनों चीज़ें एक साथ नहीं हो सकती आपको sustainable method खोजना होगा कि कम से कम पेड़ काटे जाए और रोड भी बन जाए better connectivity create करने के लिए तो environmental clearance नहीं मिल पारी थी अटके पड़े थे project कि मैं एक project बना रहा हूं मैंने 1000 करोल का tender लिया लोन लिया प्रजेक्ट बनाना शुरू किया सरकार ने आके बैन कर दिया प्रतिबंद कर दिया मेरा कितना भारी नुकसान हो जाएगा तो firms that borrowed domestically suffered when the RBI increased the interest rate RBI उपर से rate of interest बढ़ाए जा रहा था अब मानलो मैंने 6% पर लोन लिया था RBI कह रहा है कि 11% पर लोटा हो अब मैं कहां से चुकाऊंगा इतने जादा rate of interest पर example के तोर पर दे रहा हूं तो लोग चुका ही नहीं पारे थे इस वज़े से आपको देखने में लग एक बहुत बड़ा interest rate risk बढ़ने लगा उपर से वो टाइम था जब एक डॉलर 40 रुपे का होता था तो अगर आप भार से कुछ मगवाते भी थे तो जादा महंगा नहीं पड़ता था आज कितने का है एक डॉलर 83 85 रुपीज के आसपास का है आज डबल हो गया है आज depreciation इतना ज्यादा हो गया एक उतना pocket पर भी नुकसान नहीं देता था पर आज बहुत ज़्यादा नुकसान देता है तेल भी खरीते हो पेट्रोल डीजल वेरी एक्सपेंसिव इन सब की वजए से उधारी बढ़ती गई कंपनियों की और कंपनिया फेलियर के ककार पर जाती रही और twin balance sheet syndrome तो चली रहा थ थी कि Banks के पास loan देने के लिए पैसा लोन आगे देने के लिए पैसा बच नहीं रहा था और company जो जिन्होंने loan लिया हुए वह पैसा time पर लॉटा नहीं रही थी अब Banks भी crisis में और company भी crisis में तो इसी वज़ेसे India की अंदर economic survey कहता है कि balance sheet syndrome था balance sheet में problem थी कि देखो bank क्या हो र पैसा वापस मांगने के लिए उनको उनका पैसा मिल नहीं पा रहा जो लोन लेना चाहते हैं उनको लोन मिल नहीं पा रहा तो आप पूरी तरह प्रॉब्लम में चले गए, you are in a big thick, big crisis, इस वज़े से इंडिया में ये balance sheet syndrome देखने मिला और का गया balance sheet syndrome with Indian characteristic, कि भारतिय विशेशताओं के साथ, इंडिया की problem बड़ी unique थी पूरी दुनिया के मुकाबले, दुनिया अलग problems का सामना कर रहे थी, इंडिया अलग problem का सामना कर रह था, इसी लिए इंडिया के अंदर जो banking crisis आई एक बड़े level पर और बहुत अलग level पर आई, so what could possibly explain India's exceptional experience, what exactly, अब इंडिया के NPA experience को कैसे मतलब बताओगे, कि इंडिया के अंदर there became a scarcity of funds, पैसे की कमी हो गई, इंडिया के अंदर जो share market में लोग पैसा लगाते थे, वो भी न also not ready to give loans, तो loan नहीं मिल पारे थे, investment कब हो रही थी, हमारी share market जो growth पर जारी थी, वो चानव से dip करने लगी, उसके अलावा जो companyों में investors ने पैसा लगाये था, जब company खुद loss में जा रही है, तो investor को क्या मिलेगा, profit मिलेगा, अजी ना, loss मिलेगा, तो banks के लिए it became very tough to survive in the market, companies भी पैसा नहीं कमा पा रही है, investors भी पैसा नहीं कमा पा रहे है, banks भी पैसा नहीं कमा पा रहे है, सबका equally loss हो रहा है, and shareholders of these organizations started losing money, कई सारे bank खुद खत्रे में आ गए, yes bank का example ले लो, ICICI bank का access का example ले लो, PNB का example ले लो, SBI का example ले लो, कभी न कभी ये risk का सामना कर रहे थे, P विजय मालिया जी का भी की वज़े से अलग-अलग bank को सामना करना पड़ा problems का, और कई सारे ऐसी, ये तो एक दो तीन example है, ये तो poster boys हैं, जिनके नाम famous हो गए हैं, ऐसे हजारों लोग हैं, जो लोग loan लेकर वैटे हैं, लाखों करोडों में, जो आपस चुका नहीं रहे हैं और supreme court तक protect करता है उनके नाम, कि उनके नाम जग जागर ना हो जाए, बाहर ना आ जाए, अगर पता चलेगा कोई ऐसा person है जिसने loan लिया, मौझ काटी पैसे से, मौझ गरी, pardon me for my language, बट मौझ गरी, और आगे जाकर आज वो कह रहे हैं कि हमारे पास पैसा नहीं है तुकाने के लिए, यह मेरे tax के पैसे का नुकसान है या आपके tax के पैसे का नुकसान है, इस वज़े से इंडिया में problem हुई, बट इंडिया में फिर भी banking sector ने ensure किया कि कोई financial crisis ना आ सके, और यह अच्छी बात है, कि हम actively recession से लड़ते रहे, आज भी COVID जैसी बड़ी महामारी होने के ब आवजूद भारत, it is standing strong, look at China, what's happening, वहाँ पर projects बननी पा रहे है, building अटकी पड़ी है, घोस्ट, towns बने हुए, भूतिया, building है, बनी पड़ी है, रहने के लिए लोग नहीं है, रहने के लिए जगे नहीं है, लोग वहाँ पर क्या कर रहे है, there is so much problem, तो इंडिया में recession अट ल 7% speed, although इसको 10% से जाधा होना चाहिए, अगर GDP actually उस लेवल पर ले जानी है, जिस लेवल पर US और चाइना है, तो double digit growth होनी चाहिए, बढ़ हाँ, कुछ तो हो रहा है न, जहां बाकी देश 2-3% कमा रहे हैं, हम 6-7% कमा रहे हैं, isn't that good, so be happy with it, उसके लावा Indian banking institution gave time for corporate wounds to heal, कंप Insolvency Bankruptcy Board of India शुरू किया गया, इंडिया में एक body बनाई, जो कम से कम time में Insolvency खतम कर सके, case सालो साल पढ़े रहते थे, bank भी फसा रहता था, जिसका पैसा है, bank का पैसा है, वो फसा रहता था, जिसने loan लिया हुए, वो फसा रहता था, बटाज Insolvency Bankruptcy Board of India के आने की इसे, Insolvency Bankruptcy Code, क्या हुआ है, सुनो, एक Code बनाया, Code क्या होता है, Group of Laws, कई सारे कानून उठाए, क्लब कर दिया, एक Code बना दिया, Insolvency and Bankruptcy Code, Insolvency दीवालिया निकल जाना होता है, आपके पैसा नहीं है, अपने उधार को चुकाने के लिए, दीवालिया निकल गया है, और Court अगर एक बर प्रूव कर दे कि दिवालिया निकल गया है, फिर आपसे पैसा रिकावर नहीं होता है, जितना देशा को दे दो, उसके बाद आपको छोड़ दिया रहाता है, ठीक है, यह Insolvency and Bankruptcy Code बना, उसके अदर एक Administrative Body बनी, Insolvency and Bankruptcy Board of India, जो की रिकावर करती है आपके द्वारत दिये गए, क्लेम को कि आप Insolven है, पोशिश करती है, रिकावर करे, अगर आप पैसा नहीं चुका पा रहे हो, तो माफ कर दिये रहाता है, बोल दिये रहाता है, कि इसके बास वैसी पैसा देने के लिए नहीं है, गले तक तो कर्जम है, तो जितना पैसा म मिल पार है, ठीक बना, let's leave it, तो हमने ये भी ले करा इंडिया के अंदर, हमने अपने debt recovery tribunals को reform किया, अब ये होते क्या है, आज NPA की problem समझे है, अभी आने वाली class, जो अगली class होगी, that will be measures to tackle NPA crisis in India, आज क्या देख रहे हैं, आज हम देख रहे हैं NPA की problem, कल हम क्या देखे हम देखेंगे NPA के solutions, ठीक हैं, तो इसी वज़े से आपको देखने मिलेगा कि इंडिया के अंदर ऐसी exceptional problems बड़े level पर हुई है, जिस वज़े से अगर आप देखें, top 10 stressed groups, उनकी संख्या हर साल बढ़ती जारे, stressed मतलब जो stress loan लेकर बैठे हैं, जो चुकानी पारे, उनका उ उन्हें महलत दे दे रहा था, उन्हें permission दे दे रहा था कि अभी अगर पैसा नहीं चुका पारे हो, थोड़े time में चुका देना, economy crisis से जू जरी है, कोई बात नहीं, जब recover कर ले, तब चुका देना, so India ने reforms करे, काफी सुधार करे, so with reference to GDP deflator, consider the following statements, पहला, changes in consumption patterns or the introduction of goods and services are reflected in the GDP deflator, second point, it is released every quarter by ministry of statistics and program implementation, इन में से कौनसी statement सही है, इसका आपको जवाब देना है, which of the following statement is correct, please answer this question, इसका जवाब देना है, और बहुत interesting होने जा रहा है यह session, आप सब को live test series करने का मौका मिल रहा है, questions answer करने का मौका मिल रहा है, आप जब P2I batch में admission लेते हो, उसमें तो included होता है, उसमें inclusive test series, यहाँ पर मैं आपको अलग से इसका benefit दे रहा हूँ, तो GDP deflator के उपर सवाल पूचा है, जो कि हमने national income के topic में पढ़ा था, what exactly is it, आपको जवाब देना है, अब मैं आपके साथ-साथ solve करूंगा और आपको सिखाऊंगा, पहला statement देखो, क्या कह रहा है changes in consumption pattern, जो हम खान पीन करते हैं, जो हम चीजों के ओपर पैसा खर्चते हैं, इस्तमाल करते हैं, we consume on various things, we consume money, we spend money on various things, जिस से आपको देखने मिलता है, कि आप एक particular amount contribute करते हो हमारे देश की GDP में, हमारे देश की economy में, अब GDP deflator जो है, वो महंगाई को नापता है, वो यह खर्चे से कितना economic output, कितना production हुआ है हमारी economy में, और पीछे से prices जब बढ़े, जब चीजों के दाम बढ़े, तो उसका impact क्या रहा हमारी GDP पर, मतला हमारे देश की total income पर, हमारे देश की total income आपको दिख तो 1 करोड 20 लाक रही है, मान लेते हैं, 1.20 लाक करोड रही है, 1.20 ला GDP, that is because of increase in prices, तो मैं जो बात बतानी कोश्च कर रहा हूँ, देश की total income कई बार जादा दिखती है, क्योंकि चीजों के दाम बढ़ जाती है, महंगाई हो जाती है, जबकि reality में, आपके देश में volume तो नहीं बढ़ा, quantity तो नहीं बढ़ी production की, price भले ही भढ़ गया, एक example और द कि देखो, 80 into 54,000 होता है, 80 unit बिके, 80 unit rate था और 50 unit बिके, बट अगर इसका rate बढ़ जाए, अगर 100 units बिके, और वो भी 100 rupees per unit बिके, वो भी 60 unit, तो आपको देखेगा, 6000 का output हो गया, क्या बोला, एक बार रिपीट कर देता हूँ, 1000 rupees per unit rate हो गया, rate बढ़ गया, price बढ़ गया, और थोड़े से ही units बढ़े, तो आपको देखेगा, कि 4000 से 6000 का production हो रहा है, 50% बढ़ गया, बट reality में तो price बढ़ा है, reality में तो चीज महंगी होई है, factory में, output थोड़ीना बढ़ा है, 50% से, price बढ़ा है, जिस वज़े से आपको देश के अंदर, आप nominal GDP निकालते हो, nominal GDP मतलब एक देश की सकल घरील उतपात, total income, जो हमने अलग-अलग sources से कमाई है, जिसमें जो prices बढ़ गए है, वो as it is show हो रहे है, हटाए नहीं गए है, इसका उल्टा होता है real GDP, जिसमें से inflation हटा दिया जाता है, कि मानलो real GDP 100 है, और nominal GDP 150 है, कि चीजों के दाम 1500% बढ़ गए है, इसलिए आपको जाधा price दिख रहा है, जाधा quantity production दिख रहा है, जबकि उतना production हुआ नहीं है, तो यह GDP deflator से आप normalize करके देख सकते हो, कितना percentage increase हुआ है, यह आपको पता चल जाएगा, दूसरी बात, क्या यह Ministry of Statistics and Program Implementation के द्वारा रिलीस की जाती है, जी हां, साफ NCRT में लिखा है, GDP deflator quarterly basis पर, GDP estimate के साथ निकाला जाता है, और Ministry of Statistics, Program Implementation के द्वारा यह निकाला जाता है, यह बात याद रखिएगा, correct answer क्या हुआ, correct answer इसका 1 and 2 are correct, so correct answer has to be C, दोनों सही है, आगे चलें, second question पर, यह current affairs का question है, economic से related, dollarization, is converting capital asset into dollar, to shore up foreign exchange, during recession, मंदी के दौरान, अगर आप dollar बढ़ाओ अपनी तिजोरी में, या assets को dollar में convert करो, तागी foreign exchange reserve बढ़े, तो क्या वो dollarization होता है, second point, cryptocurrencies, have the potential to be a medium of exchange, and replace the rupee, in financial transactions, which of the following statements given above is, are correct, इन में से कौनसी statement सही है, one only, two only, both one and two, neither one or two, अब cryptocurrencies के उपर सवाल पूछा है, they have the potential to be a medium of exchange, जैसे, normal हम transaction करते हैं, पैसे की अदला बदली करते हैं, रुपे को आप exchange करते हो ना कि यह लोग 500 रुपे का note मुझे, इसके बदले कुछ समान दो, cryptocurrencies के अंदर भी क्या वही potential है, क्या वो replace कर देगा रुपी को, रुपी को replace करने के उपर सवाल पूछा है, आप logic समझो question का, question is asking, can it replace the रुपी, इसलिए इसके अंदर आपको current element दिख रहे है, current face में यह topic चलता रहता है, क्या यह रुपी को replace कर सकता है, क्या, तो पहला statement क्या है, dollarization, यह capital asset को dollar में convert करना है, नहीं, गलत हो गया वो, क्यों dollarization का मतलब होता है, कि जब दुनिया भर में trade dollar के थुरू ही चले, बाकी currencies को कोई पूछे नहीं, अमेरिका ने अपना वर्चस सो 1960s, 1970s में इतना ज़्यादा बढ़ा दिया दुनिया में, कि dollar dominate करने लगा पूरी दुनिया के अंदर, तो dollarization का मतलब है कि dollar को ही substitute कर रहे है, currency का तौर पे, अगर कोई देश dollar में ही trade करे, dollar का ही इस्तमाल करे, dollar में ही व्यापार करे, अपनी local currencies को छोड़ कर, तो वो देश dollarization कर रहा है, आपको पता है, America जितने note चापता है, उसमें से two thirds, dollar तो अमेरिका में है ही नहीं, दूरसे देशों के पास है, हमारे पास भी है, हमारे भी तिजोरी में, foreign exchange reserve में, dollars काफी quantity में, बॉलिविया जैसे एक देश का example दो, बॉलिविया South American country है, उसने अपनी currency छोड़ दी, और उसने dollar का इस्तमाल करना शुरू किया, मतलब उसके देश में 80% currency जो घूमरी है न वो dollar ही है, इसका उल्टा होता है de-dollarization, इंडिया कह रहा है de-dollarization होना चाहिए, dollar का कम इस्तमाल, र रुपए देकर खरीदेंगे या धिरम देकर खरीदेंगे जो UAE की currency है, बलकि रशिया से हम जब oil gas खरीदते हैं, रशिया कहता है कि आप हमें yuan में payment करो, Chinese currency में, या धिरम में payment करो, रुपए में पहले बहुत payment कर चुके हैं वो, हम उनने, और उनके बहुत रुपए पढ़ है, बट RBI इसको oppose करता है, RBI कहता है कि हमने जो यह currency note छापे हो है, इसका digital form लेकर आ रहे हैं आपके लिए, जिसका नाम है E-Rupee, यह वही currency है जो आप digital form में देख रहे हैं वाचकल, E-Rupee, अलग से issue होती है, E-Rupee, crypto currencies वो currency होती है, जो cryptographic technology के माध्यम से बनी है, जैसे bitcoin, ethereum, libra coin, यह cryptographic technology के आधार पर बनी है, इनकी पास potential है, to become a medium of exchange, और आगे जाकर, इसका इसका इस्तमाल, व्यापार में इस्तमाल हो सकता है, financial transaction में हो सकता है, but there is no regulatory body behind it, problem यह है, RBI कहता है को कोई central bank नहीं है, को centralized institution नहीं ह इसको control करने के लिए, RBI ने थोड़ी ना बनाया bitcoin, कहते हैं कोई satoshi naka moto थे, अब कौन थे पता नहीं, सरकार ने इसलिए जो 30% tax लगा दिया, crypto currencies के उपर, तो basically सरकार कहा रही है, कि crypto currencies खरीद और बेच सकते हो, but transaction अभी फिलाल नहीं किया रह सकता, आगे जाकर इसके transaction का potential हो स it has the potential, सवाल क्या पूचा है, potential पूचा है, क्या अभी इसको medium of exchange के तौर पे यूज करते हैं, नहीं, क्या potential है इसमें, हाँ, ये question पूचा था, देखा, confused हो गए ना, तो correct answer B हो गए इस question का, one is wrong, second is correct, therefore, correct answer is B, I hope it is clear to all of you, third question, which of the following may be considered a final good used in GDP calculation of an economy, छे चीज़े हैं, tea leaves, चाइगी पत्ती, कैपचीनो, टायर, कोकिंग ओईल, केक, समोसा, अब आपको बताना है इन मैंसे किसको GDP calculation में use किया जाएगा, अब आप कहो कि सर ये क्या question है, logic है इस question का, I will explain the logic, उससे पहले एक बार session like जरूर कर दीज़ेगा, so that you can support our initiative to help you in preparing for UPSC, please like कर दीज़ेगा session को, अब question मैं आपसे ये पूछा गया है, इन मैंसे कौन से चीज़े हैं, आपकी GDP में शामिल होती है, actually ये question जानूच के पूछा गया है, हम चाह रहे हैं कि आप इसमें से final और intermediate goods identify कर सको, final goods कौन से है, intermediate goods कौन से है, ये identify कर सको, ये identify करना बड़ा मुश्किल हो जाता है, final goods का मत अब जिसको final consumer use करते हैं, जैसे for example, tea leaves, चाय पती, चाय पती से चाय बनती है, चाय final product है, tea leaves intermediate goods है, बट कुछ cases में आप tea leaves को final product भी मान के चलते हो, क्योंकि हम अपने घर में चाय पती इस्तमाल करते हैं, करते हैं, आपको दो तरीके के goods देखने मिलते हैं, एक जो raw material है, तो tea leaves को आप अपने घरों में भी इस्तमाल कर सकते हो, चाय पती खरीद के लाते हो, टाटा टी, जरुए थोड़ने हर इंसान भारी चाय पीता है, घर में बनाते हैं लोग, तो tea leaves उस case में आपका final product हुआ, cappuccino, हाजी बिलकुल हम coffee लाते हैं, घर पे coffee बनाते हैं, tire, क्या तायर को एक final product कह सकते हो, क्या, tire अगर आप as a final product, final good खरीद रहे हो, तो definitely इसको आप use कर सकते हो, as an individual object, जैसे for example, आपको tire खरीदना पड़ा, गाड़ी में खुद tire चेंज करने के लिए, वैसे tire एक intermediate product है, लगा लगाया आता है, लगा लगाया आता है, गाड़ीयों के अंद अगर आपकी एक गाड़ी का tire पंचर हो गया, और आपको एक नया tire खराब हो गया, घिसर गया, खराब हो गया, नया tire खरीदना पड़ रहे है आपको, then in that case, it may be considered, may be वाली बात है न, 100% तो नहीं कह सकते हैं, but may be 1% chances है, 0.01% chances है, तो शब्दों की एहमियत समझो, cooking oil, घर प इस्तमाल होता होगा, refined tail, sarsoga tail, cake, हाजी sir, birthday होता है, तो काटते हैं as a final product, samosa, of course sir, ये सारे के सारे final goods माने जा सकते हो, GDP calculation में, may be included, may पूछा है न, correct answer क्या होगा, D होगा, ये सारे आएंगे, अगर कोई भरम है, तो ये may word पढ़ लो, जानमूच के, इसको डाला गया, ताकि आप confused ना हो, fourth question, with reference to a situation of excess demand in an economy, consider the following statements, first, aggregate demand is more than aggregate supply, second, market price is lower than equilibrium price, third, the employment is at full level, which of the following statement given above are correct, option आपके सामने, excess demand मतलब market में, demand जादा है, supply के मुकाबले, और हमने inflation में पढ़ा था, कि जब demand जादा होती है, supply के मुकाबले, तब inflation या, महिंगाई बढ़ती है, और क्यूंकि महिंगाई बढ़ती है, इसका नुकसान आमजंता को होता है, ता first statement तो सही है, aggregate demand is more than aggregate supply, excess demand में हमने पढ़ा था जब हमने demand is more than supply की बात करी थी, market price is lower than equilibrium price सर, इसका मतलब क्या है, logic लगाते हैं, equilibrium price का मतलब है, ऐसा दाम, जिसपे seller और जिसपे buyer, दोनों तयार है, seller sell करने तयार है, buyer buy करने तयार है, ये दोनों तयार है, दूसरी बात, market price is lower than equilibrium price, तो market price होता है, जिस price पर चीज़े market में बिक रही है, वो rate जिन पर चीज़ों को market में बेचा जा रहा है, sell किये जा रहे है, ठीक है, market में बिक रहे है, and third, आपका employment level is full level, देखो जब भी employment level की बात कर रहे हो, तो jobs की बात नहीं कर रहे हो, कि resources को कैसे employ की अड़ा रह रहे हो, तो ये भी सही है, excess demand का मतलब है कि आपने resources को पूरी तरह employ किया हुए, मतलब चीज़ों की supply जितनी हो सकती है, maximum हो रही है, आपने हर resource को हर संसाधन का पूरा इस्तमाल किया रहे है, for example, टमाटर के rate बढ़ गए थे बीच में, because excess demand थी, supply उतनी होनी पारी थी, और जि level, market price is lower than equilibrium price, market price higher होता है, lower नहीं होता, market price is lower than equilibrium price, ये कहा जा रहे है, normally market price higher होता है, normally, normal situations में market price आपको high देखने मिलता है, market price is higher, but normally बोले, excess demand की situation, normal situation नहीं है, excess demand की situation, एक average situation नहीं है, excess demand में, जब demand बहुत जादा है, तो अगर normal price इतना है, तो sellers जो है, वो जादा price पे बेच रहे हैं, क्योंकि लोग खरीद लेंगे, लोग खरीदने तयार है higher price पर, क्योंकि महंगाई बढ़ गई है, normally 100 रोपे की जो चीज बेची जाती है, वो 200 की बिक limited, जो market के अंदर quantity supply हो रही है, बहुत limited है और demand बहुत जादा है, तो correct answer D होगा, ideal situation क्या होती है और excess demand में क्या होता है, ये दोनों मैंने बता दिया, जब demand बहुत जादा होती है, और जैसे COVID के time पर oxygen बढ़ी महंगी होगे थी, तो normally 30,000 रोपे का oxygen cylinder एक एक लाग के भी करे थे क्यों, क्योंकि आपको ये देखने मिल रहा है, कि उस time पर, excess demand के situation के अंदर, there is huge shortage in the market, when the market price of the commodity is lower than the equilibrium price, then there occurs the excess demand, ठीकर न, equilibrium price मतलब दो खरीदार और, एक खरीदार और एक, बायर और एक सेलर, विकरेता, दोनों ready है, deal करने के लिए, और, in this situation, consumers who are unable to obtain the commodity at all, जो खरीदी नहीं पा रहे है, consumer, वो जाधा price दे के भी खरीदने तयार है, और seller जाधा price पर बेचने तयार है, इसलिए, आपको देखने मिलेगा, market price is less, जो normally market में, जिस पर दाम पर बिकता है समान, और equilibrium price is more, जिस rate पर, seller sell करने तयार है, buyer buy करने तयार equilibrium price का मतलब है, वो price जिस पर दोनों के बीच में agreement हो गया, seller और buyer के बीच में, तो correct answer इसका होगा, 1, 2 and 3, 1, 2 and 3, correct answer, अगला question, economic growth और economic development पे हमने बात करी है, economic growth और economic development पे question है, economic growth focuses on changes in social economic structure of a country, economic development focuses only on production of goods and services, economic growth may occur without economic development, क्या answer होगा इसका, सोच यह बहुत simple question, not very difficult, economic growth मैं पहले बता चुका हूँ आपको, growth का मतलब है, quantitative increase, GDP बढ़ गई, per capita income बढ़ गई, वो हो गई, growth, development का मतलब है, equitable distribution of resources, resources का संसाधन का बराबर रूप से बटवारा, समान रूप से बटवारा, equitable distribution of resources, जब resources का बराबर से बटवारा होता है, equitable तरीके से बटवारा होता है, समान रूप से बटवारा होता है, तभी resources जनता तक पहुँच पाते हैं, health education के benefit पहुँच पाते हैं, तो GDP ग्रो हो गया तो क्या जब तक गरीबों की गरीबी दूर ना हो तो economic growth focuses on changes in social economic structure गलत यह economic development का concept है कि economic development चाहता है कि GDP तो बड़े ही बड़े health भी अच्छी हो education भी सुद्रे लोग जाधा पैसा भी कमाएं गरीब और अमीर के बीच की गरीबी दूर गरीबों की गरीबी दूर हो तो यह आपका economic development के concept में आता है first statement is wrong economic development focuses only on production of goods and services अजी यह तो growth का concept हुआ economic growth जो है easy जो है उसको सिर्फ quantity से मतलब है उसे मतलब है कि कितनी production हो गया कितना goods and services बिग गये तो second भी गलत है one and two both are wrong हमने एक ही answer दून पाए हम वो है d three only economic growth में ओकर without economic development सही बात है जी देश में अभी फिलाल कुछ समय पहले आपने concept सुना होगा jobless growth कि देश में GDP तो बढ़ रही है और लोगों को नौकरिया नहीं मिल पारी बेरोजगारी बढ़ रही है level of poverty is rising jobs create नहीं हो पारी technology इंसान को replace करता जा रहा है technology इंसान को replace करता जा रहा है technology is replacing human beings आपको क्या देखने मिला आपको यह देखने मिल रहा है that economic growth may occur without economic development correct answer D है 3 only 3 only is the correct answer moving head next question यह आपका 3 only हो गया with reference to the Indian economy from 1950s to 1990s considered the following statements पहला service sector became the dominant contributor to GDP by 1990 तूसरा percentage of people employed in agriculture remained almost constant और तीसरा growth rate grew steadily from 1990s to 1950s to 1990s simple question है थोड़ा logic लगाओ और answer ढूणने की identify करने की कोशिश करो पहला statement कह रहा है कि service sector जो है आपका इंडिया के अंदर एक major contributor GDP के अंदर 1990s के बाद बना सच बात है 1991 में ऐसा क्या हुआ था LPG reforms हुए थे liberalization, privatization and globalization reforms LPG reforms service sector actually बहुत बड़ा contributor बना GDP को contribute करने वाला 1990 के बाद ये सच है दूसरा percentage of people employed in agriculture remained almost constant क्या ये सच है agriculture के अंदर जब हम आजाद हुए थे 70-80% population थी जिनका contribution जितना होता था उतना ही contribution 1990s तक भी आपको देखने मिला कोई जादा change नहीं आया population धीरे धीरे कम होने लगी उस ताइम पर जब proportion of GDP which was contributed by agriculture sector that proportion of GDP declined significantly but the population was as much as it was मैं जो बात बोलने ही कोईश्च कर रहा था कि 70% के करीब हमारी population 1950s में agriculture पर डिपेंडेंट थी 65 के करीब 1990s में हमारी population agriculture पर डिपेंडेंट थी 1990s तक हमारी 65% population agriculture पर डिपेंडेंट थी तो percentage of people employed in agriculture remain constant सही बात है वह उनका GDP में contribution था वो fall करता गया और agriculture का contribution कम हो रहा था industries का बढ़ रहा था सर्विस सेक्टर का बढ़ रहा था industries और सर्विस सेक्टर में चलांग लगी और सबसे ज़्यादा चलांग थी सर्विस सेक्टर की agriculture की जो गिरावट थी जो डिकलाइन था वही सर्विस सेक्टर को आगे ले गया इसी लिए आपको second statement सही देखने मिलेगा अगला है growth rate grew steadily from 1950s to 1990s ये गलत है growth rate जो है इंडिया का कभी steadily कभी लगातार नहीं बढ़ा zigzag zigzag करके बढ़ा है zigzag pattern में आगे बढ़ा है कभी भी there was not a steady increase कभी एक जैसा increase नहीं हुआ दीरे दीरे ऊपर नीचे उतार चड़ावाता रहा zigzag pattern था कभी उपर कभी नीचे और ज्यादा 3-4% के आसपस average रहता था इसलिए ये गलत हो गया statement third जहां पर दिख रहा है उसे काट दो A will be the correct answer first and second statements सही है A will be the correct answer simple था ये question काफी logical है इसमें दिमाग लगेगा आपको और ऐसे सवाल आजकर UPSI इस pattern पर questions पूछ रहा है latest pattern है ये इसको अच्छे से identify कर लो और इसको answer करो इस latest pattern पर UPSI आजकल सवाल पूछ रहा है इसको पढ़ो identify करो पढ़िये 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 capitalist society के आगे लिखा है definition लिखी है goods produced is distributed among people on the basis of purchasing power कि जितनी हैसियत है औकात है उसको उस हिसाब से समान बेचा जाते है उस price पर समान बेचा जाते है socialist society no private property and mixed economy goods are produced to be sold profitably in the domestic market and foreign market कौन सा statement सही match है मदब क्या capitalist society के आगे जो लिखा है वो सही matched है क्या socialist society के आगे जो लिखा है वो सही matched है क्या mixed economy के आगे जो लिखा है वो सही matched है, यह आपको बताना है इस question का correct answer आपका होगा, कि mixed economy वो economy होती है जहां पर सरकार और private sector दोनों मिलकर काम कर रहे हैं सरकार private sector कापस में मिलकर compete कर रहे हैं जहां पर government जो है private sector को support करती है regulate करती है अब इसमें पहला statement जो कह रहा है goods are distributed among people on the basis of their purchasing power यह होता है capitalist society में America, UK, US, ऐसी देशों में कि जिसकी जितना पैसा उसको उस दाम पे बेचा जाएगा आईफोन बिखता है न, डेल लाग रुपेगा, क्यों बिखता है तो कि लोग खरीद सकते हैं, people can buy it लोगो को सस्ते घर दिये जाते हैं जो गरीब है जो अमीर है वो पॉश लोकालिटीज में रहते हैं क्योंकि वो खरीद सकते हैं तो यहां पर लोग के जितनी purchasing power है उस basis के हिसाब से चीज़ें बेची जाते हैं तो यह तो सही है Socialist Society में there is no private property Actually, Socialism का ही एक form होता है Communism Socialism का एक form होता है Communism Communism के अंदर आपको कोई private property नहीं देखने मिलती Communism के अंदर कोई private property नहीं होती तो strictly अगर एक Socialist Society है तो वहां पर private property नहीं होगी and everything will be owned by the state Example, इसका Cuba, Example, इसका China जहां पर जाधतर economic activity सरकार अपने मार्क दर्शन में करवाती है तो socialist में आप अगर सोच रहे हो कि सर यहां पर no private property का concept नहीं होगा यह तो Communist में होता है तो यहां पर possibility है कि एक Socialist Society Private property सारी अपने पास government के पास रख ले और जनता के हाथ में कोई property नहीं हो ऐसी Socialist pattern of society को Communist कहा जाएगा तो there is a chance यहां पर भी आप देखो गुमार है question आपको आप कहोगे नहीं नहीं सर यह तो Communism का point है, Communism तो लिखा नहीं है तो Communism is a form of Socialism only Communism, Socialism का ही एक रूप है बस extreme form है यह भी सही है, आगे third Mixed Economy, Mixed Economy का जो statement है, Goods are to be sold profitably जरूरी नहीं है, ऐसा हो जरूरी नहीं है, Mixed Economy के अंदर ऐसा नहीं होता, ऐसा Capitalism में या Market Economy में फिर भी हो सकता है, पर जरूरी नहीं है Mixed Economy में ऐसा हो दुनिया में आजकल जादातर देश Mixed Economy है, जहां पर Government और Market साथ मिलकर Competition कर रहे हैं, वो decide करते हैं what to produce, how to produce and how to distribute whatever is produced जो भी क्या बनाया जाए कैसे बाटा जाए लोगों में और कैसे बनाया जाए ताकि सब में समान रूप से बराबर गूप से बच सके तो यह आपका statement गलत है थर्ड वाला, only two pair are correct and that is why C is the correct answer Which of the following was worth the motivation for the British to thwart industrial growth in India पहला, to reduce India to the status of mere exporter of important raw material to British industries अंग्रेज़ों नहीं हमारी industrial growth क्यों खतम करी, उनके पीछे reason क्या थे, यह पूचा है to reduce India as the status of mere exporter of important raw material, कि हम British industry से British made product खरीदे इंडिया में raw material लेकर आए राइट, दूसरी बात exporter लिखा है, sorry British से हम finished goods खरीदे, अब यह Britain है, तो वो हमें इंडिया को finished goods दे रहे है हम उन्हें raw material दे रहे है, मैं यह कहना चाहरा था, statement यह लिखा है second है, to turn India into a sprawling market for the finished goods from Britain and third, to employ Indian artisans in British industries, क्या आपको लगता है इंग्रेज इतने दयालू थे कि Indians को British industries में शामिल करना चाहते थे, क्या उन्हें पढ़ी थी कुछ की हमें नौकरी मिले या ना मिले, they were they interested in providing us jobs क्या आपको लगता है उन्हें फरक पढ़ता था Indian, indigenous handicraftsmen और artisans को, कलाकारों को शिल्पकारों को मौका मिले उन्हें कोई फरक नहीं पढ़ता था तो ये गलत हुआ, third गलत हुआ third जहां दिख रहा है वो काट दो first, to reduce India as a state or to the status of a mere exporter of important raw material to British industries ये सही है this is correct, second भी सही है major motive था British government का कि वो systematically destroy करना चाते हैं इंडिया की industry को, इंडिया से raw material खरीदेंगे, उन्हीं को British factories में produce करेंगे और वापस उन raw material को finished goods में convert करके इंडिया को बेचेंगे, तो ऐसे systematically वो de-industrialize कर रहे थे इंडिया को, इन दो A होगा इसका correct answer चलिए, अगले question पर अब ये money से जुड़ा हुआ है मैंने आपको fiat money क्या था, ये बताए था which of the following pairs are correctly matched correctly matched कौन से हैं ये आपको पढ़ना है, ये आपको बताना है ओके बताए अब देखो, question में का है fiat money fiat money मतलब, वो पैसा जो सरकार के दोरा announce किया गया कि ये legal होगा, इसको आप legal tender के तौर पर use कर सकते हो इसको आप use कर सकते हो actual currency के तौर पर है इसको कहा जाता है fiat currency but इसके आगे क्या लिखा है intrinsic value लिखा है क्या लिखा है, that they have intrinsic value देखो जो 500 रुपे का note है उसको चापने में 500 रुपे नहीं लगे है 500 रुपीस is not spent on printing the currency it is just a 500 रुपी note where 500 रुपीस were not spent हो सकता है 2-3 रुपे में note चपा हो और आज 500 का note आपके हाथ में है तो उसकी कोई intrinsic value नहीं है कागच की कोई जादा intrinsic value नहीं है पर यही सोने की eat होती जैसे metal है 25,000 का तो वो सोने की eat या gold coin या silver coin की value भी 25,000 ही होगी क्योंकि उनकी खुद की intrinsic value है internal value है first देखते ही काट दो आपको fiat money मैंने बताये था क्या होता है आपको बाकी पता है नहीं पता कुछ फरक नहीं पड़ता one दिखा eliminate किया आपके पास answer आ गया ऐसे question UPC normally पूछता है थोड़ा वो pair system पे आ गया है आजकल पर वो ऐसे सवाल हमेशा पूछेगा ही तो correct answer इसका B होगा 2, 3 and 4 fiduciary money available as a means to carry out transaction commodity money a type of goods that function as a currency and currency substitution when a country uses a foreign currency in lieu of or in addition to domestic currency आप इन statement को देख लेते हैं fiduciary currency जो आपका है statement सही है ये आपका वो currencies होती है जिनको आप विश्वास में इस्तमाल कर सकते हो किसी व्यापार को करने के लिए कि आप एक दुकान पे गए एक भाईया को 20 रुपे का नोट दिया उन्होंने आपसे ले लिया तो 20 रुपे में उनका विश्वास है उसको ट्रांजक्शन के लिए यूज कर रहे हैं वो fiduciary currency हुआ commodity money एक होता है आपका paper money एक होता है commodity money अगर हम एक दूसरे के साथ सोने के सिख्के एक्सचेंज करते तो वो commodity money होता और concept होते है currency substitution का कि आप foreign currency को substitute करो किसी और currency के साथ जैसे डॉलर को रुपे के साथ रुपे को डॉलर के साथ तो यह आपका currency substitution है तो correct answer B होगा इस question का इस question का correct answer B होगा priority sector lending norms RBI के अभी recently मैंने इसके बारे में आपको हमारे जो हमारा यह पूरी सीरीज चल रही है इसमें बताया था अगर आपने अभी तक previous lecture नहीं देखे हैं पुरानी videos नहीं देखी है हमारी सीरीज की तो जरूर देखिएगा अपको लिए बहुत ज़्यादा जरूरी है it's very important for you and not just that students इस question पर आगे चलने से पहले मैं आपको inform करता हूँ study IQ के P2I batch prelims means interview की preparation के batches अवेलेबल है 2024 के लिए and 2025 के लिए आपको studyiq.com पर जाना है UPAC live classes पर क्लिक करना है कल से हमारा 15 अगस्ट 15 अगस्ट के लिए sales शुरू हो रही है और हम आपको इसमें बहुत high बहुत excessive discounts दे करने के लिए तो it's now time that you take admission आपको और maximum discount मिल सकता है आप वसु live admission discount code apply करिएगा वसु live admission discount code आपको maximum discount मिल जाएगा आज इतना price दिख रहा है आगे आपको इसमें थोड़ा decrease भी देखने मिल सकता है कितना वो कल आपको पता चली जाएगा live classes, recorded lectures, prelims और mains की test series, daily answer writing practice program आपको की analysis मिलती है, यह सारे benefit आपको मिलेंगे, आप अपनी daily basis पर live class करोगे, routine से एक discipline के साथ, अगर job कर रहे हो, college जा रहे हो, class छूट गए तो recorded भी देख सकते हो, सारे subjects की books मिलेंगी आपको, उनसे आप अपना syllabus cover कर पाऊगे, prelims और mains की test series आपको दी जा रही है, prelims और mains के crash course के स साथ, हर हफते के हफते weekly हम आपके साथ test करेंगे, CSAT की classes देंगे, current affairs की classes देंगे, तो मतलब और क्या चाहिए आपको UPC preparation के लिए, it's more than enough, and this batch can help you in succeed in UPC exam, इसके साथ साथ आप हमारी study IQ की previous videos प्राप्त कर सकते हैं, हमारी पूरी playlist है, आपको पूरी playlist मिल जाएगी, अगर आप साथी classes हो चुकी है, आपको इससे काफी फायदा मिलेगा, आगे चलते हैं, question पर वापस आते हैं, question पर चलिए, पहली बार, question क्या रहा है, PSL, Priority Sector Lending Norms RBI के, इसमें आपको देखने मिलेगा, it applies to all commercial banks except foreign banks operating in India, जिसमें actually क्या अगर bank loan देता है, 100 मेंसे 40% पैसा, वो जो लोन म दे रहा है, 100 मेंसे 40% पैसा, वो Priority Sector Lending कहा जाता है, मतलब उन लोगों को जो गरीब है, जिनके पास अपने resources नहीं है, schedule का, schedule tribe से belong करते हैं, उनकी भलाई के लिए Priority Sector Lending का concept है, तो यह सारे bank को पैपलिकिवल है, चाहे सरकारी हो, चाहे private हो, चाहे foreign हो, चाहे Indian हो, सारे banks को Priority Sector Targets पूरे करने होते हैं, तो पहला statement गलत हो गया, correct answer आपका भी है, आपको मैंने पिछली क्लास में बताया था, PSL के बारे में, Priority Sector Lending सब पैपलिकेबल होती है, तो यहाँ एक चीज आपने identify कर लिए और पूरा answer आपने डून लिया, second और third statement सही है, housing and renewable energy, मतलब आप मक PSL certificates enable banks to achieve their priority sector lending targets, बिल्कुल सही बात है जी, अपने targets पूरे करने के लिए PSL certificate आपको मदद करते हैं, priority sector lending certificates, target मतलब, bank अगर 40% loan देना है उसे, और मालो 38% ही दे पाया, 2% रह गया, कोई बात नहीं है, आप यह PSL certificate खरीद लोगे, जहाँ पे आप अपना पैसा उन areas में यह खरी priority sector के benefit के लिए जा रहे हैं, तो अगर 100 रुपे का loan देना था, 40, 100 रुपे में से 40 रुपे का loan देना था priority sector को, as per rules, और आप 30-80 दे पाये, जो 2 रुपे बच गया था न, वो आप in certificate को खरीद लो, जो पैसा certificate के बदले दे रहे हैं, वो priority sector के benefit के लिए जाएगा, उनको बहु 5 by 25 arrangement, क्योंकि क्या होता है न, कि इंडिया के अंदर non-performing asset, वो bad loans, वो loans जो bank दे तो देता है, पर सामने वाली party उसे time पर वापस नहीं करती, time पर लोटाती नहीं है, जिस वज़े से बैंकों को काफी जादा problems का सामना करना पड़ता है, तो सबसे पहली scheme, जो Indian government ले S4A scheme, इसके objective को हम समझेंगे, इसका aim क्या है, क्या हासिल करना चाहती है सरकार, S4A, ये नाम थोड़ा अजीब सा लग रहा है न, जैसे आपको देखने मिलता है, कभी खुशी, कभी गम, K3G कहा जाता है उसे, ऐसे S4A है, short है, इसका full form होगा, scheme for sustainable structuring of stressed assets, सुनो, सुनो, विसली government scheme है, scheme for sustainable, sustainable structuring, structure किया जा रहे, कोई चीज़ खराब हो गई है, उसे सुधारा जा रहे, of stressed assets, scheme for sustainable structuring of stressed assets, sustainable मता हो, समाधान को होजने की कोशिश करे हो, problem का, change करने ही कोशिश करे हो, problem को, कौन सी problem को, stressed assets की problem को, yes, you have got it, stressed assets मतलब वो loan, जिनका पैसा वापस नहीं आ पा रहा है, वो loan के जो loan लेके तो बैठे है, पर वापस चुका नहीं रहे है, उनके loan को restructure कर रहे हैं कि एक बात बताओ, अभी आप पैसा नहीं चुका पा रहे हो, कोई बात नहीं, अब बाद में चुका देना, आप इतना high interest न resolve the bad debt problem of India, ये भारतिया कंपनियों में ऐसा था कि वो लोग loan तो लेके बैठे थे भारतिया कंपनियां बैंकों से, लोन लिया था, पर वापस नहीं चुका पा रहे हैं, क्योंकि पैसा नहीं था, economic crisis, recession जैसे हलात आ गए थे, और जिस वजए से कई सारे ऐसे corporate borrowers थे, कंपनिय यहां थी, जिन्होंने उधार लिया था, वापस चुका नहीं पा रहे थे, कोई बात नहीं, हमने कहा, देखो, आपने पैसा लिया है, उधार लिया है, हो सकता है, आपने उधार लिया किसी project के लिए, जिसका एक हिस्स्ता है, part one है, जिसकी problem यह कि उसमें थोड़ा और पैस पैसा लगाय जाए, तो वो अच्छे से चल सकता है project, उन project को जो की sustainable है, उनको continue रखेंगे, पैसा चाहिए, और पैसा दे देंगे, we will provide you more money, because this project is good, एक businessman का ही समझ लो, example ले लो, कि कोई project ऐसा है, जिसमें वो बगर पैसा डाला, तो अच्छा return दे सकता है, बट पैसे की कमी ह बहुत ऐसे cases होते हैं, property, real estate market में ऐसे होते हैं, एक building बननी तो शुरू ही, पर बीच में builder जो है, वो दिवालिया हो गया, अब builder को थोड़ा पैसा दे दोगे, तो project पूरा करेगा, सारे flat बेट देगा, और पैसा कमा के bank का loan उतार देगा, तो आप sustainable part को अलग से manage करते हो, और loan के पीछे भागोगे तो, ऐसे ideas को कहा जाता है, कि ideas के लिए आप good money throw करोगे bad investments की तरफ, खराब investment की तरफ, तो ये गलती नहीं करनी है, खराब investments की तरफ पैसा नहीं फेकना है, इसी वज़े से unsustainable part को loan के आप खतम करते हो, आप उसे loss मान के छोड़ देते हो, आगे जाने खतम कर देते हो, ये है आपका S4A initiative का हिस्सा, unsustainable debt को आप छोड़ देते हो, sustainable debt को ही continue करते हो, और एक चीज की जरूरत है, जो sustainable part है, that should be more than 50% of the existing debt, more than 50% of the existing debt, मतलब आपने दिया था एक company को 10 करोड का loan, उसमें से कम से कम 5 करोड का loan ऐसा होना चाहिए, जो sustainably आप solve कर सको, इसी लिए याद रखना, more than 50% sustainable part होना चाहिए, more than 50% वो part होना चाहिए, जैसे आज भी आप recover कर सकते हो, salvage कर सकते हो, अंगरेजी के शब्द है, हिंदी मैं बोल अब एक और चीज़ है, unsustainable debt, जिसे आप company चुका नहीं पा रही है, तो आप हो सकता है कि उसे equity में convert कर दो, company के मालिकाना हक को ले लो कि आपने 10 करोड का loan दिया था, उसमें से 6 करोड अच्छा part है, जिसको recover कर सकते हो, जो business project अभी भी चल सकता है, 4 करोड ऐसा है जो loan recover नही भारी भारी शब्द आपने बोले है, convertible debenture, debenture का मतलब है उधार लेना, आप से मैं पैसा उधार लूँ, आपको मैं written document दूँगा, तो उसे debenture कहेंगे, bond, debenture है न, एक written contract है, जिससे आप उधार ले रहो, अब जो company ने 10 करोड का loan लिया था, बैंक से, 6 करोड का तो business project अ लिया था, उस company में, मालिकाना हक ले लेगा, या convertible debenture बना देगा, कि तुम पैसा उधार पे चुका देना, नहीं चुका पाए, तो हम तुमारी company की ownership ले लेंगे, convertible है, अभी तो उधार है, बाद में convert होकर, मालिकाना हक में, या equity में convert हो सकता है, this is something which we are going to do for you, isn't that easy, if that is easy, please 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 like the video, हमारे इस initiative को support कर दीचे, please put your thumbs up, तो अब S4A initiative, I have just explained कि इसका फाइदा क्या है, main objective यह है कि आप financial restructuring कर रहे हो, बदलाव ला रहे हो, उधार से पहली project अटका पड़ा था, उस problem को solve कर रहे हो, you are allowing the bank's lender, the bank ने जिसको उधार दिया है, कि उसका आपने equity ले लिया, उसका मालिकान हग ले लिया, उसका जो existing project चल नहीं पा रहा, तो थोड़ा और पैसा दिया, और उसको चलाने की कोशिश करी, normally ऐसा real estate sector में होता है, normally ऐसा real estate sector में आपको देखने मिलता है, इस scheme ने हमारे देश में asset recovery process को बहुत, बहुत help करी, हमें देखने मिलेगा, जहां प पर सर, ऐसा कैसे होगा, हो सकता है सर, company के employees, bank के employees के साथ 60 गांठ में हो, और सर, दोनों मिलके corruption कर दे, bank के पास पैसा है, company के पास पैसा है, bank को पैसा दे सकते हैं, बट फिर भी बोल दें कि देखो, हम तो पैसा चुका नहीं पा रहे हैं, हमारे को sustainable structuring कर के देदो, company यहीं च external overseeing committee बनाई जाती है, ताकि bank को किसी fraud का सामना ना करना पड़े, वरना इनसान है, इनसान तो गलतियों का पुतला है, ब्रश्टाचार की दुकान है, सच्चाई है, इससे हमें दूर क्यों भागना है, this is true, that human beings are quite corrupt, देखो इंडिया के government offices में क्या होता है, इसलिए external overseeing committee, एक जाती है, ताकि देखा जाए कि सब कुछ सही तरीके से चल रहा है, कहीं पर कोई गलत चीज तो नहीं हो रही है, independent agency hire की जाती है, bank के दोरा, वो देखती है कि ये debt को sustainably manage किया जा रहा है या नहीं, project बचाने योग है या नहीं है, commercial project जो है, उसमें पैसा लगाने लाइक है, ये कि bank के लिए तो वो एक बेकार investment हो जाएगा, अगर वहाँ पर loss हो गया, पहले loan दिया, वो वापस नहीं आ पाया, फिर और मदद करी, वो भी वापस नहीं आ पाया, तो bank कहेगा, अरे हम करें तो करें, क्या, मैं करूं तो करूं क्या, इसी लिए sustainability बनाए रखने के लिए एक external overseen committee independent और बनाई जाती है, loan को दो पार्ट में बाट देते हो, sustainable and non sustainable part, जिससे आप इसको अच्छे से चला सकते हो, मैं इस scheme के negative point important है, major limitation ये है, कि ये सिर्फ operational projects के लिए है, जो project चल रहे है, ये scheme सिर्फ उनके लिए, ऐसा कोई project जो अभी under construction में है, उनके लिए नहीं है, तो अगर आपका project under construction में है और आप इसका benefit लेना चाते हो, आप नहीं ले पाओगे, थोड़ा बहुत operational activity शुरू हो गई है, जैसे mall बन गए हैं, पर mall चलना नहीं पा रहे हैं, पैसा नहीं है, दुकाने बेचनी पा रहे हैं, तो वो operational plan के लिए, operational project के लिए पैसा दिया जा स चलता है, sustainable structuring की जा सकती है, पर under construction के लिए बिलकुल नहीं, यह याद रखिएगा, दूसरी बात, कुछ ऐसी companies होती हैं, जो vulnerable sectors का part होती है, जहां पर जैसे real estate है, वहाँ पर बहुत पैसा चाहिए होता है, बहुत पैसा, अंत का पैसा चाहिए होता है, और construction cost बढ़ती रहती ह इटों की कीमत, cement की कीमत, बदरपूर की कीमत, ब्रोडी की कीमत, हर चीज की कीमत बढ़ती रहती है, तो वहाँ पर क्या होता है, कि आप एक ऐसा नहीं है, एक बार पैसा देके छोड़ दिया, आपको regularly पैसा inject करना पड़ता है, कि बैंक से regularly पैसा चाहिए होता है, उनको इस का फाइदा नहीं है, दूसरी एक और बात है, कि यहाँ पर एक problem है, कि अगर 20 साल का लोन था, आप उसे 40 साल के लिए reschedule कर दो, वो भी नहीं करते, आप कोशिश करते हो कि debt को equity में convert कर दिया, कि सीधा company के अंदर मालिक आना हक ले लिया, कि सीधा मान लिया, कि एक company fraud है, और company के खुद के promoters की बात नहीं सुनी जाती, bank फिर अपनी बात थोपते हैं, इसलिए S4A को एक अच्छी scheme तो हम मानते हैं, बट इसमें भी कुछ challenges हैं, और ये mains में लिखना होता है, mains में यही सारी बाते तो लिखते हैं, अगर आप properly ये चीज़ें लिखोगे, तब ही answer मिलें ठीक है न, इधर उधर comment बाजी छोड़ दो, chat में मैं live हूँ, आपके सामने recorded नहीं है, जो चीज़ जहां दिमाग लगाना है वो लगाओ, हमें UPSC clear करना है, हमें UPSC clear करना है, दीपक पढ़ाई में ध्यान लगाओ, otherwise there is nothing you can do to prepare for civil service exam, if you are not going to be serious, be serious, that's it, moving ahead, S4A, है हमने अब तुम्हें ये चीज़ें बाकी जगों पर नहीं पढ़ने मिलती है, YouTube पर लोग prelims के लिए पढ़ा पढ़ा के निकल जाते हैं, आपको लगते हैं, वावावावा, क्या playlist है, क्या teacher है, भगवान है तो, रहे वो सब छोड़ दो, पढ़ाई पर ध्यान लगो, इसलिए कह 300 days से भी कम का टाइम ले गया है, 2024 के civil service exam में, 300 days से भी कम का टाइम, आप समझते हो, क्या होता है, कितना कम टाइम है, optional भी करना है, GS भी करना है, चलिए, corporate debt restructuring scheme, CDR, सबसे पहले अब हम ये पढ़ेंगे, दो होती है, CDR, SDR, सबसे पहले हम करेंगे CDR, और फिर हम करेंगे SDR corporate restructuring का मतलब है, कि कोई समाधान ढून रहे हो, अब restructuring जहां पर आएगा न word, आपर मैं समाधान या answer की बात करूँ, यह problem है, problem का answer ढून रहे हो, where you are bringing some change, कि company ने loan लिया था, bank से, company को अब bank take over करने की कोशिश कर रहा है, यह है, corporate restructuring, यह NPS को resolve करने का एक बड़ा रास्ता है, बड़ा समाधान है, it is a good step, corporate debt restructuring में, company का जो technical word है, outstanding obligation है, outstanding मतलब हिंदी में बोलते हैं, बकाया, जो due है, obligation का मतलब है, जो अभी company को चुकाना है, जो बकाया पैसा company को चुकाना है, the due amount which the company has to pay, that is the outstanding obligation, CDR के अंदर, you are recognizing the outstanding obligation, आप उस जो बकाया amount है, उसको change कर रहे हो, क्या कर रहे हो, आप reduce कर रहे हो, the burden of the debt on the company, by decreasing the interest rate, which has been, which will be paid, आप ब्याजदर कम कर रहे हो, कि आपने 8% पर लोन दिया था, नहीं चुका पा रहे हो, कोई बात नहीं, आप 6% के इसाप से चुका लो, आपने 20 साल के लिए लोन लिया था, नहीं चुका पा रहे हो, कोई बात थी, 30 years में चुका देना, आपकी किष्ट महीने की 1,00,000 रुपे जा रही है, कोई बात नहीं, इसको हम 30,000 कर देते हैं, धीरे-धीरे चुका दो, बट चुका दो, पे इट बैक, if you are not going to pay it back, it will be a big loss for the bank, तो interest rate कम कर दिया जाता है, time increase कर दिया जाता है, जिसमें company को वो पैसा वापस करना है, यह आपका CDR, corporate debt restructuring कहा जाता है, इसी का एक मिलता जुलता रूप है, strategic debt restructuring, एक मिलता जुलता है, not the same, similar but not the same, अब हम बात कर रहे है, strategic debt restructuring scheme जिसकी शुरुवात की गई थी, ताकि stressed accounts या stressed loans को आप revive कर सको, आप कोशिश कर सको कि bank take over कर ले, company के ownership को, अगर company ने business अच्छे से नहीं चलाया और business को loss में ढखेल दिया, तो strategic debt restructuring introduce किया था, RBI के द्वारा ताकि bank recover कर सके, अपने loan को, by taking control of the distressed company, आप company का ही control ले लेते हो, bank company में ही कुछ मालिकाना हग खरीद लेता है, क्योंग वैसे ही stress में है, company stress मतलब loan लिया है, चुका नहीं पा रही है, पैसा कमा नहीं पा रही है, आमदनी अठनी खर्चा रुपईया, आई बात समझ में भाईया, आमदनी अठनी खर्चा रुपईया, तो बैंक इस तरीके से stress का सामना करते हैं, और क्योंकि बैंक को stress का सामना करना पड़ता है, strategic debt restructuring में आप क्या कर रहे हो, आप revive कर रहे हो उस loan को, scheme has been enacted with a view to revive the stressed loans, आप ownership change कर रहे हो, आप management में change ला रहे हो, कि company का management हो सकता है, खराब है, उस management के द्वारा company चला ही नहीं जा रहे है, fraud किया गया, या loss लिया गया है, आओ recover करते हैं, और recovery के लिए आप उस bank के ownership में change लेकर आ रहे हैं, बैंक अब उस stressed loan के part को, उस bank के द्वारा उस company के ownership को take over कर लिया जाएगा, इसलिए SDR scheme शुरू की गई थी, to revive the stressed companies, उनको हम recover, revive कर सके हैं, रिकवर कर सके हैं, ठीक हैं, तो यह आपका SDR का part है, SDR और CDR बहुत minor difference, बहुत minute difference है, अगला concept, 5 by 25 rule, ये भी हमारे banking system में reforms लाने के लिए लाया गया था, 5 by 25 rules, especially infrastructure projects के लिए है, जिनकी life 20 साल, 25 साल होती है, कहीं पर highway बन रहा है, कहीं पर सड़क बन रहा है, कहीं पर hotel बन रहा है, कहीं पर कुछ बन रहा है, जिनकी life 20 से 25 साल की है, बहुतेगा उस project को पूरा होने में, बहुत बड़ा, बहुत समय लेने वाला investment project है, infrastructure project में बहुत time लगता है, ये तो सच्चाई है, तो इसको पूरा करने के लिए 5 by 25 rule लेकर आये गया था, scheme लेकर आये थी, ताकि infrastructure company ऐसे core projects जिनमें बहुत लंबा gestation period होता है, technical word है यहाँ पर, gestation period, gestation मतलब time लगता है, wait करना पड़ता है जितने time, जिसको हम gestation कहते हैं, gestation word एक pregnant female के case में भी use होता है, कि 9 month का gestation period होता है, बेबी को deliver करने में, ऐसी project complete होने में कितना time लगेगा, उतने time को gestation period कहते हैं, बहुत असान भाषा मैं समझा रहूँ अरचीज, कि banks को ना क्या होता था, 12-15 साल के लिए loan मिलता था, उसके बाद आगे loan को continue करना है, आगे project को बढ़ावा देना है, banks जो है companies को loan ही नहीं देते थे, I repeat what I just said, banks companies को 12-15 साल के लिए maximum loan देते थे, उससे जादा के लिए loan मिलता नहीं था, अब सोचो ना, जब हाँ पे 12-15 साल, 10 साल, 15 साल तक restricted रहेगा, और जबकि project की economic life 20-25 साल की है, आपको project बनाने वाले को अपनी जेब से 20-25 लाँ साल तक पैसा डालना है, तो आप long term loan जब दे नहीं रहे हो, तो उनके cash flow की पैसे की ज़रृत है पूरी कैसे होंगी, एक समाधान है, कि मत करो ना, 10-12 साल के लिए loan, मत दो 10-12 साल के लिए loan, डोंट गिव 10-12 यर लोन, आप 5-5 साल के लोन दो, 5 साल फिर 5 साल फिर 5 साल फिर 5 साल फिर 5 साल एसे करके, आप दे तो 25 येर्स के लिए पैसा रहे हो, पर पहले आपने 5 साल दिया, वो प्रोजेक्ट ठीक ठाक चल रहा है, फिर आपने 5 साल के बाद और पैसा दे दिया, प्रोजेक्ट चल रहा है फिर 5 साल के बाद और, फिर 5 के बाद और, फिर ऐसे 5-5-5-5 करके 25 साल तक आप लगात पैसा प्रोजट्ट की ईकॉन्मीक लाइफ है जितने समय प्रोजग की वैल्यू रहेगी उतने समय के लिए ही दे रहेगी हो जितने टाइम के लिए हम पर पैसे की जरूवत है बाट आपने उसे parts में या installments में बाट दिया है आपने parts या installments में बाट के उसको दिया है इससे क्या होगा इससे हमारे देश के अंदर जो projects पहले से अठके पड़े थे या अठक जाते थे क्यों कि जी पैसे की कमी थी वो projects भी पूरे हो सकते हैं उनमें आप projects को 5-5 साल के पैसे देकर periodic refinance प्रोवाइड कर सकते हो, periodically आप एक flexible structuring प्रोवाइड कर रहे हो, periodically लगातार बीच-बीच में आप एक flexible, flexible मतलब जरुवत के हिसाब से, समय के हिसाब से, जरुवत के हिसाब से, आप structuring प्रोवाइड कर रहे हो, long term projects जो infrastructure के हैं, उनको आपने ऐसे धीरे-धीरे उन्हें structuring प्रोवाइड की है, ठीक है ना, ये बात याद रखेगा, तो जो लोग आज पहली बार देखने हैं विडियो, वो zero हमारी first class से, playlist मैंने बता दी है, मेरे टेलिग्राम चैनल पर वो available भी है, उसके आप जाके देख सकते हैं, ठीक है ना, सर, bank company की authority लेके क्या करती है, company को वापस एक proper functioning तरीके से रखती है, मतब company loss में जा रही थी, अपना management बिठा देगी, आपको parts भेज देगी, मेरे को भेज देगी, किसी भी इंसान को भेज देगी, जाओ company manage करो, company manage करेंगे, जो loss था, उस loss को कम करेंगे, profit की तरफ लाने की कोशिश करेंगे, तो वो bank क समझ आ गया, 5-5 साल करके आप लोन दे रहे हो, 25 साल का एक बार लोन नहीं दे पारे, कोई बात नहीं, you need money for the whole 25 years, 5555 we will give, will provide you money, this is the scheme of 5 by 25, 5 by 25 scheme या 5 by 25 rule इसे कहते हैं, यह आपका बड़ा popular बड़ी famous scheme है, इंडिया के अंदर, और अब इसे वापस लाने की बात की जा रही है यह news में चल रहा था, कि इसको revive करो, हमारे projects जो 17, 18, 19 महर अटक गए थे, उनको revive करने यूज किया था, bank क्या होता है, medium term के लिए, 5-7 साल के लिए शुरू आप में पैसा दे देता है, जो initial construction period है, उसके बाद फिर 5-7 साल के लिए और पैसा दे देगा, जैसे ही, project operationalize हो जाए वो अपने profits में से थोड़ा-थोड़ा पैसा चुकाती रहती है, तो non-viability नहीं होती company के, एक साथ आपने पैसा दे दिया, cost of construction भी तो escalate हो जाती है, भाई कोई building बना रहे हो, कोई project बना रहे हो, दो साल में, तीन साल में उसको building बनाने की cost ही बढ़ जाती है, तो सारे जो आ value है, जो आपको net present value, मतलब आज के time में present value जो दिखरी है project की, वो अच्छी खासी है, positive value है, loan मिलने के बाद value और increase हो जाएगी, और change हो जाएगी, और 500 करोड या उससे जादा के amount के infrastructural projects हैं, long term projects हैं, उनके लिए ये program बहुत, बहुत suitable है, ताकि हम regular help provide कर सके, ये बात आपको याद रख नहीं, this is really good, इसलिए 5 by 25 rule इंडिया में लेकर आया गया, तो अभी तक आपने देखा 5 by 25 refinance of infrastructure scheme, CDR, SDR, S4A, और ARC, अब ARC समझ लो, asset reconstruction companies क्या होती है, मैंने बात करी थी, सरकार एक bad bank बनाने की बात कर रही है, वो एक asset reconstruction या restructuring company है, bad bank मतलब सरकार का एक ऐसा organization, जो की restructure करेगा, जो की reconstruct करेगा, asset reconstruction companies, ARC ने कहते हैं, private companies होती है, और अलग-अलग bank अपनी खुद की company बनालते हैं, क्योंकि bank का का काम, loan देकर उन्हें recover करना नहीं है, bank का काम ये नहीं है, कि आप loan दे दिया, फिर recovery पर लगे रहा हो, पूरे time सर, आपने पैसा नहीं चुकाया, bank का काम है, आपको पैसा loan पर देने का, अगर आपसे पैसा नहीं आया, तो bank उस loan को उठाके, उस loan की file को उठाके, किसी ARC को दे देते हैं, कैर हम तो recover नहीं कर पारे, तुम recover करके दे दो, तुमारी जिम्मेदारी है, recover करके दे देने की, तो asset reconstruction company है, एक specialized body है, एक specialized financial company है, financial institution है, संस्ता है, जिसका काम है, बैंकों से उनके NPA की file खरीद लेना, ले लेना, कि विजय मालिया जी को loan दिया था, वापस नहीं कर पारे, ARC ले लेगी, हम बात करेंगे, आप रहे लो, अब बैठो शांती से, लॉस हुआ, जो लॉस हुआ, उसे भूल जाओ, ये लो पैसा और चुप रहो, शांती से बैठो, बैंकों को ऐसे शांती से बिठा दिया जाएगा, अब ARC क्या कर रही है, ARC ने loan खरीद लिया, अब ARC call करेगी विजय मालिया जी को, कि देखो मालिया जी आपने, अपने हवाई जहास गिरवी रखे थे, आपने अपने एरक्राफ्ट गिरवी रखे थे, हम ना वो बेच रहे हैं, आपकी वो building थी बैंगलूरु वाली वो भी हम बेच रहे हैं, आपकी बुंबबाई वाली building थी हम बेच रहे हैं, आपके Kingfisher Air Lines को हम बेच रहे हैं, जितना पैसा रिकावर हो जाएगा, इतना अच्छा है, क्युँक्ए हम, however ile आपने आपने हमसे लोन लिया ब आप चुका नहीं पा रहे हो, तो आपने जो जो गिरवी रखा, हम बेच देंगे मालिया जी कहींगे कौन आप कौन से बैंक से बोल रहे हो कि सर हम बैंक से नहीं बोल रहे है हम asset reconstruction company से बोल रहे है जो कि एक specialized organization है जो कि ऐसे ही loans recover करती है ताकि बैंकों की balance sheet पर हमेशा loss ना देखे ताकि बैंकों की balance sheet को clean किया जाए वरना क्या होगा आपने अब विजय माला जी का example दू पहले ही साल रोल recovery की कोशिश करी होती तो पैसा थोड़ा पहुत recover हो जाता दूसरे साल recovery की कोशिश करोगे अब उनके हवाई जहाज भी पुराने होते जा रहे हैं बूडे होते जा रहे हैं उनसे उतनी value derive नहीं कर पाऊगे फिर तीसरा साल, चौथा साल, पांचवा साल जैसे जैसे एरक्राफ्ट पूरे होते जाएंगे वैसे वैसे उनकी value कम होती रहेगी फिर तुम बेच लो तुम्हें 50% value भी नहीं मिलेगी क्योंकि depreciation लगता है कोई mobile phone है, मैंने मान लो 40,000 का phone खरीदा पांच साल के बाद उसकी value 20,000 भी नहीं रहेगी सीदी सी बात है, electronics में automobiles में, aircraft में ऐसा होता है, तो time पे recovery हो सके इसके लिए ARC काम करती है अब NARCL तो बच्चा रिया वो भारत सरकार बनाना चाहती है कई सारी private कंपनिया भी इंडिया में काम करती है asset reconstruction का मैंने क्या बोला, ICIC बैंक का, खुद की है के ARC है हाला कि भारत सरकार ने 2021-22 के budget man जहाँ पे निर्मला सीता रमन जी हमारी finance minister है, उन्होंने बोला था कि इंडिया के अंदर asset reconstruction company बनाएंगे NPS की problem को दूर करने के लिए government owned body बनाएंगे proposal दिया था बट ऐसी कई सारी private companies कई सालों से exist कर रही है जब से हमारे पास के जो देश है न Singapore, Malaysia, Asian countries उनमें financial crisis आई है तब से इंडिया के अंदर हमने का कि हम भी bank के उपर ARCs बिठाएंगे, बैंक के साथ ARCs बिठाएंगे, उनकी loan restructuring करेंगे, अब question बनता है कि ये कौन सी committee की सिफारिश से बनी थी, banking sector में एक बहुत बड़ी committee है, जिसने most of the major changes suggest करें है वो है नर सिम्हान committee अभी उनकी एक दो साल पहले मृत्यू भी हुई है, इश्वर इनकी आत्मा को शान्ती दे, नर सिम्हान committee इश्वर इनकी आत्मा को शान्ती दे, अभी इनकी मृत्यू भी हुई है दो लोग, केशवनन्द भारती जी पॉलिटी में, और नर सिम्हान जी economics में, इन दोनों की रिसेंटली कुछ समय पहले death भी हुई है, और UPSC के लिए इनके किये गए कार्या बहुत ज़ादा जरूरी है, लेकर आइम guiding, overall guidance देता हूँ मैं आपको, इसी लिए बोलता हूँ P2I batch में admission लोगे, वहाँ पर proper answer writing भी करवाऊंगा, test भी करवाऊंगा prelims के आपके, सारे subjects cover करोगे, geography, quality, economy, history everything will be covered आज ही admission लेटे, क्योंकि अब, जो हमारा freedoms day है, इंडिया का independence day है तो independence day के अपलक्ष पर आपको यह benefit दिया दा रहा, take advantage of it अब मैंने आपको ARC बता है, example दू, ARC-IL Asset Reconstruction India Limited एक company है, Reliance की Asset Reconstruction Company है, पता था आपको यह, Reliance Asset Reconstruction Company Limited, एक International Asset Reconstruction Company Private Limited है India SME Asset Reconstruction Company Limited है ऐसी कई सारी कंपनिया इंडिया में चल रही है, जो कि आपका उधार जो बैंक ने दिया है जो non-performing asset की तरह qualify हो गया है, वहाँ से पैसा आने की उम्मीद नहीं बची है उनको restructure करेंगी उनके गिरवी रखिवी चीज़ों को बेच कर लोन जितना recover हो जाए उतने recover करने की कोशिश करेंगे ताकि बैंक अपने नॉर्मल बैंकिंग अक्टिविटी पर फोकस करे वो होता है न, ड्रीम 11 का आड आता है ये मुझे दे दो आप ड्रीम 11 पर टीम मना लो तो बैंक को भी यही कह रहा है ARC कि ये लोन मुझे दे दो आप अपने बैंकिंग अक्टिविटी पर ध्यान दे लो ये बात याद रखिएगा Is that clear? I hope it's clear and I'm sure it's clear Next, सर्फाएजी Act सर्फाएजी Act ये सर्फ एक्सल है, ये क्या है कितनों को समझ पड़ा जो मैंने बोला, नहीं पड़ेगा इतनी तेजी से मैंने बोला और कुछ explain में नहीं किया तो बिल्कुल नहीं समझेगा अब इसको एक-एक करके breakdown करके समझाते हैं Let's break it down that what is सर्फाएजी Act, तो सर्फाएजी Act जो है आपका securitization, securitization मतलब जो आपने गिरवी रखा है उसको बेचेंगे and reconstruction of financial asset financial asset क्या है, loan उसे reconstruct करेंगे, अगर loan recover कर रहे हो तो ठीक नहीं, तो तुमारे द्वारा गिरवी रख्यवेचीज, collateral रख्यवेचीज बेच नहीं है For the enforcement of security interest के loan का, ब्याज का पैसा loan का पैसा निकाल सके, bank recover कर सके के company है ABC नाम है, company ने तीन साल bank से loan लिया था, तीन साल के लिए पैसा थोड़ा बहुत चुका है, एक दो महीने उसके बाद कह रहे हैं कि पैसा नहीं है चुकाने के लिए bank कह रहे है कोई बात कि, तुमारे जमीन के कागस गिर्वी पढ़े, तुमारी machine के कागस गिर्वी पढ़े, तुमारी गाड़ियों के कागस गिर्वी पढ़े है, service Act का इस्तमाल करेंगे, उन सब को बेच देंगे, पैसा recover कर लेंगे, हमारा पैसा आ जाएगा, हम आपके bad loan से बच जाएंगे, इससे NPA की problem आप पूरा procedure फॉलो करके court में जातर पूरा procedure फॉलो करके solve कर सकते हो, तो एक तरीके से financial जो आप जैसे loan लेते हो, गाड़ी लिया अपने loan पे, और आप उसकी EMI नहीं चुका रहे हो, तो जब्त कर सकते हैं आकर, घर लिया आपने loan पर, उसकी EMI नहीं चुका रहे हो, जब्त कर सकते हैं आप से आकर, कौन से कानून के तहत ये जब्ती होगी, ये seizure होगा, अंडर विच law, इट विल बी डन अंडर सर्फाएजी Act, आपको ये पावर मिलती है, by law, banks को हम ये पावर देते हैं, lenders को हम ये पावर देते हैं, by law, कानून के तहत हम पावर दे रहे हैं, हम कहारे हैं, जाओ, recover करो, तुमारा पैसा है, तुम वापस लो, कोई दिक्कत नहीं है, सरकार नहीं रोके की कानून बना दिया, तो regulate किया जा रहे है इस तरीके से, जहाँ पे RBI की permission से, bank companies का पैसा restructure कर सकती है, वापस मांग सकती है, या companies के assets की ownership अब bank के पास चली जाएगी, तो उसको निलामी करो, बेचो, कुछ भी करो, वो आपकी इच्छा है, ठीक है, इसको अंग्रेजी में एक शब्द इस्तमाल किया जाता है, consortium, consortium, ये अंग्रेजी का शब्द है, consortium मतलब group, एक group, कुछ लोगों का group, अब इतरे बड़े-बड़े projects, जैसे दिल्ली Metro बननी है, तो एक company ने, एक bank ने तो पैसा दिया नहीं होगा, क्या आप सोच रहें, सिर्फ SBI ने पैसा दिया होगा, नहीं, हो सकता है SBI हो, हो सकता है HDFC हो, ICICI हो, IDBI हो, अलग-अलग organizations हो, तो ये अ आपस आजाए, IDBI कह रहा है कि नहीं, मुझे विश्वास नहीं है कि पैसा वापस आएगा, पैसा recover करो, ICICI कुछ और अलग कह रहा होगा, अलग-अलग bank, अलग-अलग राग गा सकते हैं, तो कभी भी उनके बीच में consensus नहीं बनेगा, SBI कह रहा है, loan recover करो, अब SBI ने, अके ICICI ने भी दिया है, बाकि सब ने दिया है, तो ये लोग कह सकते हैं कि यार हम सब एक न मिल कर, एक मत हो जाते हैं, एक common consensus बना लेते हैं, वो common consensus joint lenders forum के द्वारा build की जाती है, JLF के द्वारा build की जाती है, कि मीटिंग कर रही है कि आजाओ ICICI वालो, आजाओ HDFC सब आजाओ अब ये बताओ ज़रा इस person का करना क्या है, कोई कह रहा है कि ये कर लेते हैं, बीच में रास्ता निकालने की कोशिश की जाएगी, हो सकता है कुछ पैसा recover कर लिया जाए, हो सकता है कुछ पैसा recover करने या है, लायक है ही नहीं, तो बोल दिया जाए कि इसको असम loss declare करके आप खतम करो, तो RBI कहता है Joint Lenders Forum, Guidelines के साब से bank बनाईंगे 2014 से एक concept चल रहा है पूरा framework बना दिया है ताकि stressed assets की problem को दूर कर सके stressed assets के issue को दूर कर सके, एक corrective action plan create कर सके जहां पर कम से कम 75% parties अगर मान गई, जिन्होंने loan दिया है सुनो बात, ध्यान से समझना ये prelims में question बनेगा minimum 75% of loan value के देखिए चार bank है, SBI IDBI HDFC और PNB चल रख लेते हैं ये चार bank है इन्होंने मिलकर 100 करोड लोन दिया था इन में से जिन्होंने 75 करोड या उनसे जादा का लोन दिया उनके बीच में consensus बन जाए मतलब SBI ने मान लो 22 करोड दिया था, IDBI ने मान लो 25 करोड दिया था, PNB ने मान लो 10 करोड दिया था, और कितना बचा 47, 57, 43 HDFC ने मान लो 43 करोड दिया था अब इन में से आपको इतने लोगों को मनाना है कि कम से कम 75% value का लोण जिनों ने दिया है, वो मान जाए वो एक चीज पर decide हो जाए, agree हो जाए अगर वो मान गए तो ठीक तो joint lender forum इसलिए लेकर आए गया ताकि stress assets को जतना जल्दी हो सको उतना जल्दी recover कर सको और एक corrective action plan create कर सको within 45 days within 45 days 45 दिन के भीतर भीतर 75% value और 60% by number number मतलब कि अगर 10 bank है तो 6 bank तयार हो जाए तो ये question बन सकता है 60% by number by number और 60% 60% by number और 75% by value number का मतलब कि 10 मैं से 6 bank ये हो गया by number minimum इतने agreeable होने चाहिए जो भी एक मत राय बन रही है उसके लिए ठीक है न जो भी एक मत राय बन रही है उसके लिए तो ये हैं आपके कुछ reforms Indian banking sector के अंदर Money, what is money Money एक transaction करने का तरीका है Money एक ऐसा unit है जिसके माध्यम से आप transaction कर सकते हो transaction मतलब lane-dane कर सकते हो Money तो अभी कुछ 1000 साल पहले ही आया है इससे पहले इंसान Barter करते थे Barter मतलब वस्तू विनियम प्रणाली Hindi में कहते हैं से वस्तू विनियम प्रणाली Exchange करते हैं जहां पर चीजों का जहां पर exchange किया जाता है अलग-अलग चीजों का वस्तू विनियम प्रणाली Barter system इसको कहते हैं अब जब भी हम बाटर सिस्टम की बात करते हैं, we talk about that दो चीजों की या goods की या services की अदला बतली हो रही है, पैसे की अदला बतली नहीं हो रही है, और सबसे बड़ी problem ये आने लगी, कि मान लीजे एक इनसान वो टमाटर बेचता है, टमाटर उगाते हैं, टमाटर बेचते है दूसरा इंसान गायभैस पालता है, वो मिल्क बेचता है, अब कई बार ऐसा होता है कि जिसको टमाटर बेचने वाले को मिल्क खरीदना है, तो आपस में वो समान की अदला बदली कर लेंगे और transaction complete हो गई, बट अगर टमाटर बेचने वाले को मिल्क नहीं चाहिए, उनको चाहिए vegetables, तो क्या करोगे, उनकी तो demand पूरी होई नहीं पाएगी न, मिल्क से टमाटर को exchange करने के लिए, they will have to find someone else जिनके साथ वो vegetable exchange कर सके है, और ये भी होना ज़रूरी है कि वो होना अगर vegetable दे रहे है, तो vegetable, मतर बेचने वाले को टमाटर भी चाहिए, ये double coincidence of want होनी चाह होते हैं, double coincidence, coincidence होता है न, कि दोनों को इस चीज़ पर स्विकार होना चाहिए, of want, दोनों की इच्छा होनी चाहिए, both should coincide, both should meet, दोनों की इच्छा एक जैसी होनी चाहिए, कि अच्छा तुम्हें टमाटर चाहिए, ये लो, और आपस मैं से exchange किया जा सकता है, बहुत असानी इस एक्सचेंज किया जा सकता है, तो double coincidence of wants होना जरूरी है, तब ही आप money का फायदा ले सकते हो, अब पहले के टाइम पर बाटर सिस्टम होता था, उस टाइम पर नहीं होता था, आज अगर मेरे पास आप टमाटर बेशते हो, मेरे को टमाटर चाहिए, तो मैं ये 500 कम अगर मैं आपके पास लेकर जाता हूं कि आप मुझे टमाटर दे दीजे, अब यहां पर coincidence of want है, क्योंकि अगर आप टमाटर बेच रहे हो, तो आप पैसे के बदले बेच चुगे, आप ये नहीं का होगे, नहीं नहीं, जब तक आप मुझे दो लीटर दूद नहीं दोगे जिसके तरू हम बहुत अराम से transaction कर सकते हैं, जिसको हम कहते है, you guessed it right, money, so money is something that is generally accepted by the society as a medium of exchange, medium of exchange मतलब जिससे exchange किया जा सकता है, अदला बदली की जा सकती है, ऐसा होता है कई बारी, घाप के रिष्टेदार आते हैं घर पे, आपके दूर के रिष्टेदार, और आके कहते ह अरे वाँ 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 बच्चा तो इतना बड़ा हो गया, वाँ वाँ चलो बेटा, काना गाके सुनाओ, आप गाना गाके सुनाते हैं, आपको लगता है बदले में आपको पैसा मिलेगा, पर वो कहते हैं, बेटा मेरी दूआ हैं आपके साथ, अब दूआओं का क्या करें हमको तो गांधी जी चाहिए तो वहां पर वाट इजी वाट वाट ओट एलेटिव डूइंग और पेई यू साम मनी इसमानी और पेवें यू मनी सो डार इट केंद शो डार दिसिसट बलेसिंग वहां पर भी पैसे का इस्तामाल हो रहा है हम economic activities जब भी करते हैं या non-economic activities जब भी करते हैं उसमें कही न कहीं पैसा related होता है कई बार non-economic activity भी की जाती है जो कि money से directly related नहीं है पर उसमें भी money कहीं न कहीं use होता है for example I am dancing मैं अपनी इच्छा से dance कर रहा हूं मैं अपनी इच्छा से गा रहा हूं पर उसके बदले मुझे पैसा मिल रहा है तो मैंने non-economic activity करी बट उसके बदले मेरे को monetary benefit मिल रहा है तो पैसा तो हर चीज में चाहिए होता है इसलिए हमें common medium of exchange चाहिए जो की आपको transaction करने मदद करेगा अच्छा एक और बाच अब जब बाटर सिस्टम होता था तो मुझे अगर मैं टमाटर बेशता हूँ आप दूद बेशते हो ठीक है आपस में हम transaction करेंगे तो मेरे को अगर आपसे पांच किलो टमाटर चाहिए और आपसे दो किलो टमाटर देने तयार हो मतब अगें double coincidence of want नहीं होगा क्योंकि मेरी इच्छा लग है और आपकी इच्छा लग है यहाँ पर हम negotiate कर सकते हैं money terms में यहाँ पर हम कह सकते हैं चलो 500 नहीं तो 400 ले लो 400 नहीं तो 300 ले लो लाइक डाट आपस में हम transaction कर रहे हैं हम आपस में खरीद कर रहे हैं चीज की बिकरी कर रहे हैं चीज की क्या उनकी सेम वैल्यू होगी एक महीने के बाद बट अगर आपने कर्जा लिया 500 रुपे का और आप वापस करना चाहते हो एक महीने के बाद तो सेम नोट या दूसरा नोट आप वापस कर सकते हो मतलब मनी जो है बहुत इजीली उधार को चुकाने के लिए भी डेट को रीपे करने के लिए भी यूज किया जा सकता है मनी के अंदर इस नोट के अंदर वैल्यू है यह तो कागस का टुकड़ा क्या है यह है आजकल एक मीम चल रहे ना लपु सा सचन है यह पतला सा नोट है ठीक क्या लिखा इस पर, able to see or not, क्या लिखा है, Reserve Bank of India, my God, a very powerful institution, RBI has given backing to this paper, RBI ने का है यह पेपर, पेपर नहीं है, यह है high powered currency, यह है वो currency डिसका आप इस्तमाल कर सकते हो, market में अपनी transactions करने के लिए, और देखो इस पर क्या लिखा है, I promise to pay the bearer of 500 rupees, bearer of the sum of 500 rupees, नीचे governor के sign बने हुआ है, और लिखा भी हुआ है, guaranteed by the central bank, my God, central bank is guaranteed, it is guaranteeing me, कि कागस के टुकड़े के बतले 500 रुपे की value मिलेगी मुझे, क्या बार्टर सिस्टम में ऐसा हो सकता था, क्या बार्टर सिस्टम में ऐसा हो सकता था, बार्टर सिस्टम में guarantee होती थी कि value same मिलेगी, आप एक इंसान से अगर कोई transaction कर रहे हो, तो दूसरे इंसान से ज़रूरी थोड़ना है same value मिले, money का इजात इसी लिए हुआ, ताकि आपको same value मिल सके, आप कई सारे purposes पूरे कर सको, transactions कर सको, और इसी लिए हमने money का इजात किया है, जो भी समान खरीद रहे हैं, जो भी service पे कर रहे हैं, हम उसके बतले में पैसा दे सके हैं, तो हम इसको breakdown कर लेते हैं, let's break it into some parts, सबसे पहला primary function है, which is a medium of exchange, और measure of value, medium of exchange का मतलब है, कि आपस में आप transaction कर सकते हैं, एक दूसरे के साथ exchange कर सकते हो, measure of value, इसके अंदर कुछ value है, इस कलर के note में कुछ value है, वो कितनी है, वो है 500 रुपीज की, कागस का टुकड़ा तो ये भी है, इसमें value उससे 1 by 5 है, ये 100 का है, इसके अंदर भी value है, इसके अंदर 200 का, ये value कहां से भरी है, इस कागस के टुकड़ा में value किस ने भरी है, RBI ने भरी है, RBI has written it, RBI has given a guaranteed, explicit and implicit guarantee, कि भईया, आप इसको market में जाके ले जाओगे, तो जितनी values पहली की है, उतने का आपको benefit मिल जाएगा, ठीक है, इससे जादा note है नहीं मेरे पस, वरना दिखाता, अभी सरके wallet में इतना ही पैसा था, तो मुद्देखी बात यही है, medium of exchange और measure of value के तौरपे काम करता है, secondary functions देखते हैं, which are the next functions, not so important, primaries are the most important, most basic, जासे शुरुआत होती है, मैंने बताए, इनके अंदर कुछ value stored है, barter system के अंदर आप store of value देख कैसे सकते हो, barter system की सबसे बड़ी problem यह है, कि आपस में जब आप समान exchange कर रहे हो, एक इनसान को उस चीज में ज़्यादा value देख सकती है, दूसरे इनसान को कोई value ने दिख सकती है, depends on person to person, इसी लिए, जब भी हम function of money की बात करते हैं, तो इसको हम एक secondary function के तौर पर देखते हैं, यह बात याद रखनी है, इसको एक secondary function के तौर पर देखते हैं, प्राइमरी function हमने समझ लिया, medium of exchange है, secondary function है, it is a store of value, इसका इस्तमाल कर सकते हो, wealth को store करने के लिए, मैं अगर अपनी मिर पास करोणों की संपत्ती है, मैं अगर घर में, let's say I am a tomato seller, मैं 5000 तन टमाटर स्टोर करनूं अपने घर में, और बोलू कि मैं तो बहुत करोण पती इंस होने लगे कि जैसे जैसे वो सडने लगेंगे, वो perishable goods हैं, वो सड जाते हैं, मैं अगर अपने घर में 5000 लीटर दूद रख लूँ, milk product रख लूँ, और बोलू मैं बहुत अमीर हूँ मेर पस इतने रुपे के milk product है, अरे, जब तक आपके पास वो product है, it can easily go bad, ना spoil हो इसको मैं फार दूँ या इसको कोई damage हो जाए, यह आगे तक रहेगा, तो आप easily cash में, money में अपनी value store कर सकते हो for future use, इसी cash को digitally भी रख सकते हो, bank में पढ़ा रहेगा, तो वो digitally store हो गया, आपकी account में आपको पैसा दिख रहा है, जिसे आप net banking से transfer कर सकते हो, तो सबसे convenient और economical सस्ता रास्ता है, currency में store करके रखने का अपनी wealth को, अपनी earnings को, इसके इलावा, money can help you in transferring the value, जो कि आप बाटर सिस्टम में नहीं कर पा रहे थे, transferring value का मतलब है, कि आप बहुत असानी से कोई भी चीज़ buy sell कर रहे हो, चाहे इंडिया में, चाहे इंडिया के बाहर, दुनिया में कहीं पैवी, पैसे के बदले में आप exchange कर सकते हो, अब आप कहोगे सर, आप जो क्यों कर रहे हो, मैं अगर ये note ले जाओ, मान लीजे, अमेरिका में, तो वो note accept ही नहीं करेंगे, कोई बात ही, इनको आप exchange कर लो, उनके note, उनकी currency, उनके dollar के बदले, तब तो हो पाएगा ना, इसी लिए money आपको transfer of value provide करता है, and next, standard of deferred payment, बाद में उधार चुका ना है, आप बाद में money में पैसा चुका सकते हो, इसी लिए दुनिया में आजकल इतने सारे financial institutions बन गए हैं, bank बन गई हैं, financial companies बन गई हैं, so money is a convenient mode of circulation and payment of interest amount, money का इस्तमाल कर सकते हो, बहुत convenient तरीके स पैसे को circulate करने के लिए, और interest pay करने के लिए, principal amount भी, interest amount भी, दोनों pay कर सकते हो, future में, पैसा होगा, तो अराम से कर पाओगे, जब तक money ही नहीं है, हमारे पास, बार्टर सिस्टम होता, तो बड़ी problem होती, कि आप एक standard amount में payback कर पाते, अब जैसे, मैंने आप से जी 2 kg टमा आते हैं, और कहते हैं, यह ले तेरी bike, मैं तेरी को वापस कर रहा हूँ, अरे जिस quality में, जिस condition में दी थी, उसी condition में तो वापस करो, same problem will emerge, because आपको देखने मिलेगा, money standard provide करते है, money के लावा कोई भी system follow कर लो, वहाँ पे कोई standard है ही नही, money के थूँ आपको मिल जाते है, 500 रुपे लिए, 500 रुपे वापस कर दो with interest, बात खता हूँ, हर note एक जैसे है, आपकी जेब में पढ़ा हुआ, 500 का note, मेरी जेब में पढ़ा हुआ, 500 का note, सब एक जैसे हैं, बस उनका serial number अलग है, identification के लिए रखते हैं, वो भी, बाकि सब एक जैसे हैं, मेरे में भी देखो, गांधी जी है, बिलकुल, बिलकुल, he is looking really good, या, गांधी जी बापु, father of the nation, I have red foot on the back of 500 रुपी note, तो मतलब सब कुछ है, जो मेरे note में होगा, वही आपके note में होगा, फर्क यह है, बस इसका serial number अलग है, वो भी identification purpose के लिए, और क्या function होते हैं, जी money के, well, money helps in identifying how much your country earn, अगर आपको यह identify करना है, तो आपको पैसे की value में, money terms में इसको find out करना होगा, as simple as that, money terms में इसको find out करना होगा, तो distribution of national income is checked, how much national income your country is earning, is checked, when you use money, जब पैसे का इस्तमाल करते हो, next point, liquidity, liquidity क्या होता है, जी, liquidity का मतलब है, तरलता, तरलता का मतलब है, that how much money you are using, and whether it is liquid or not, liquid मतलब easily convertible into currency, मैं आपके example देतो, बहुत बड़ी है example है, थोड़ा मिर को आगे बढ़ानी पड़ी है slide, यह देखो, मैं आपको प्यास लग रही है, you are thirsty, right, you want some water, यह लो, glass में आपको मैंने पानी दिया, आपको मैंने glass में पानी दिया, उसको आप easily पीलोगे, बह बहुत अराम से conveniently you can use, so I will say that this water is very liquid, तुरंत आपने अपनी प्यास बुजाली पी कर, वट मैं अगर आपको बरफ के टुकड़े दे दू, के लो, प्यास बुजाओ, आप कहोगे मैं बरफ का करूँगा क्या, what will I do with it, जब तक यह melt नहीं होता, पानी नहीं बनता, तब तक य मेरे लिए usable नहीं है, मतलब यह ill-liquid है, इसकी liquidity कम है, मेरे लिए liquid जो चीज होगी वो ज़्यादा usable होगी, और जो ill-liquid होगी वो कम usable होगी, अब ऐसे ही, अब मान लिए हम को आपस में exchange कर रहे हैं, मैं आपसे समान खरीद रहा हूं कोई, पहला मेरे पास option है कि मैं आपको cash में pay करूँ, दूसरा option है कि मैं आपको gold में pay करूँ, तीसरा option है कि मैं आपको pay करूँ, कोई company के share की अदला बगली करके, और चौथा option है कि मैं आपको pay करूँ, अपने जमीन के कागस दे कर, real estate दे कर, अब इसमें से कौन सा सबसे दाधा liquid और कौन सा सबसे कम liquid होगा, यह आपको समझना है, liquid मतलब तुरंत इस्तमाल करने योग है, which can be convertible into cash easily and quickly, cash is the most liquid thing, क्योंकि अगर आपको, आप कहते हो कि मेरे को, यह sunglasses है, ठीक है न, I want this sunglass, आपको होगे ठीक है, पैसा दे तो 500 रुपे दे तो ले जाओ, easily, एक second में मैं आपको यह 500 रुपे का नोट दूँगा आप मुझे sunglasses दोगे and I will wear it, and I will wear it, and then I will say that, how am I looking, कैसा लग रहा हो मैं पहन के, right, because I have paid 500 रुपीज, cash is the most liquid, और तुरंत उसका मैंने इस्तमाल किया, आपको पैसा देने में, but second option आता है, gold का, gold में liquidity थोड़ी सी कम हो जाती है, gold को इसमें convert कराना पड़ेगा, तभी gold usable होगा, गोल्ड को इसमें convert करा होगा, आपके जेब में gold chain है, आप गले में gold chain पहनते हो, अब बपी लहरी जैसे शौकीन आदमी हो, तो उस case के अंदर, जब आपने gold पहना हुआ है, उसको आपको convert कराना पड़ेगा, पिगलाना पड़ेगा, फिर वो बिकेगा, उसको cash में convert करा process, तो थोड़ी कम हो जाती है liquidity, third case में shares में, share market पर बेचना पड़ता है, अब रात के 12 बजे सपना आ रहा है कि मैं share बेचूंगा, उस ताइम पर तो share market बंद पड़ी है, सुबह खुलेगी और particular times पर ही खुलती है, और छुट्टी वाले दिन बंद भी होती है, उस ताइम प liquidity है real estate की, real estate property जिसे हम कहते है, real estate sector, the property sector which we have, property का मतलब है कि आपको मैं अगर अपने जमीन के कागस दू बेचने में, mutation कराने में, registry कराने में, एक महीना तो लगेगा, one month तो लगेगा ही लगेगा, और क्यूंकि one month लगेगा ही लगेगा, आपको ये सबसे कम liquid देखने मिलता ह कि उस asset को convert करने में सबसे कम टाइम लगता है, सबसे जल्दी जो convert हो जाता है, उसे आप liquid asset कहते हो, सबसे late में सबसे धीरे जो convert होता है, उसे आप क्या कहते हो, ill liquid asset कहते हो, ठीक है जी, ये आपको बात याद रखने है, तो money helps in measuring the national income, money helps in checking the liquidity, और money की value is uniform, अब आपके पास 500 क नोट है, value same मिल रही है, बस वो है कि serial number अलग है दोनों का, ये बात मैंने पहले बताई भी थी, इस तरीके से आपको money के कुछ functions देखने मिलते हैं, अब question बन सकता है exam में, prelims के अंदर की usage of money के उपर, या अलग-अलग तरीके से question बना सकते हैं, तो आपको अब पता चल गया money की general acceptability होती है, values की stable रहती है, इसको future purpose के लिए उस कर सकते हो, convenience factor है, सस्ता है, आपको घर पे सोना चुपा के रखोगे, हमेशा डर रहेगा, कोई आके चोरी ना कर ले, cash का क्या है, या तो जेब में रख लिया आपने, या तो digitally account में store कर लिया, और बहुत असानी से payment कर सकता है, it is acting as a medium of exchange, अब आप money क्या होता है, समझ गए, functions क्या होता है, समझ गए, economic survey कहता है कि cash के दो purpose हो सकते है, यह जो 500 का note है, हो सकता है, मैंने इस तरीके से कमाया है कि सरकार को पता नहीं है, हो सकता है, मैंने इसके बदले में कुछ illegal काम किया हो, हो सकता है, cocaine बेचा हो, I am not like that, I am just giving example, please, please, hello, I am not like that, so, I might have learned from illegal sources, I might have learned from legal sources, salary, IT account से, ATM में गया, पैसा निकाला, और मेर पास यह note आ गया, जो मैंने legal तरीके से कमाया है, tax pay करके, salary के form में, वो white money कहा जाता है, black money क्या कहा जाता है, illegally कमाया गया पैसा, जो आपने सरकार को declare नहीं किया है, जिस पर आप tax नहीं पे कर रहे हो, वो black money कहा जाता है, अब black money economy के लिए अच्छा नहीं है, तोकि सरकार को tax नहीं मिल रहा, अब money का evolution समझे, money change होता जा रहा है, सबसे पहले we had barter system, दुनिया के अंदर बताया है, मैंने इसके बारे में आपको, जहाँ पर समान का exchange करते थे, उसके आगे हम metallic coins में, दुनिया में राजा, महराजा, gold coin, silver coin, copper coin लेकर आए, इंडिया में भी कुशान काल के सिक्के अगर आपको याद होंगे, they were very pure, very good quality, roman coins आते थे इंडिया में, trade होता था ना, हमारे तामर लिप्ती, मुजिरे स्पोर्ट से, दुनिया भर में trade होता था, आरब बहु गुप्ता काल के सिक्के थे, शुरुवात में बहुत अच्छी quality के थे, दीरे दीरे, after the gupta period started declining, gupta rulers started declining, the quality of coins also started degrading, yes or no, तो मैं जो बात आपको बताने की समझाने की कोशिश कर रहू हो, यह है, कि metallic money, coins form में, metals के form में आ गई, फिर paper money शुरू हुई, आज के modern concept में paper money का इस्तम करते हैं, हमने समझ लिया, कि सोना चांदी तामा दुनिया में limited quantity में है, बलकि दिल्ली सल्तनत के दौरान एक राजा ऐसे थे, जिन्होंने copper coins चलाए थे, टंका, जीतल, अलग-अलग coins होते थे, copper coins चलाए, bronze के coins चलाए, अब लोग घरों में बैठके bronze के सिक्के बना लेते थ मतलब आप देख रहे हो, किस लेवल पर intelligence थी Indians की, they were making coins at their own home, nice, paper form of money इसलिए आया, क्योंकि एक standard form हो जाएगा, सस्ता है, print करने में असान रहेगा, और हमने बस इसको classify कर दिया है, इस कागस की क्या एक रुपया value होगी, print करने में, इंक करने में, दो से तीन रुपय की value इसकी ये वर्थ है, और क्योंकि आपने इसकी वर्थ decide कर दी है, उसके बाद आपको देखने मिलेगा, that this money, this currency can easily be used in the market convenience factor आगया आपके पास, तो paper money हमारे पास है, और इस पर सरकार की fiduciary backing है, जो प्रिलम्स में पूचा जा चुका है, इस पर सरकार ने क्या दी हुई है, fiduci fiduciary backing, सरकार ने अपने विश्वास पर guarantee दी है, sovereign guarantee है, fiduciary backing है, जिसे कहा जाता है कि ये note fiat money है, fiat money का मतलब है, अच्छा ये गांदी जी वाला note नहीं होता, आजकल चूरन note, जिस पर गांदी जी की जगह में ता बच्चन शारुक खान, अरे मेरी फोटो लगा दी, ऐसे note भी चलते हैं market में, उन्हें चूरन note कहते हैं, fake currency, counterfeit currency, कुछ तो पाकिस्तान से, बांगलादेश से, इंडिया में आते हैं, हमारी economy को impact करने के लिए, destroy करने के लिए, वो false तरीके से, जूटे तरीके से हमारे देश में money supply बढ़ाते हैं, और fake currency जो है, वो value खतम करती है, हमार नहीं कर सकते, they can't say no to you, they will say yes, give me the money, I will give you the goods, which you want, or service which you want, तो बहुत असानी से exchange कर सकते, वो आपको मना नहीं कर सकते, because ये fiat money है, fiat money का मतलब क्या है, फिर से, बहुत साफ शब्दों में बता रहो, एक line में, सुनो ध्याल से, fiat money, वो पैसा होता है, जिस पे सरकार की backing है, के द्वारा, इशू किया गया है, इसको आप legal, वैलिड, legal validity मानते हो, legally valid मानते हो, fiduciary backing मतलब, जहां पर RBI ने अपनी sovereign guarantee दी है, sovereign guarantee का मतलब, अभी दिखाता हो, एक तो legal tender भी होता है, term ये भी आप देख लो, जो मैंने fiat currency बताया था न, fiat currency को ही legal tender कहा जाता है, कि सरकार ने इस note को legally tenderable बोला है, कि legally use किया जा सकता है, अपने उधार को चुकाने के लिए, अपने obligations को pay off करने के लिए legally इस्तमाल किया जा सकता है, ये valid है, हर जगे, हर समय हमारे देश में इस्तमाल करने के लिए, क्या dollar हमारे देश में legal tender है, क्या yuan हमारे देश में legal tender है, क्या yen हमारे द प्रदिश मारे लीगल टेंडर है, no, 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 only the Indian rupee which is published by the Reserve Bank of India, having a guarantee of RBI, is the legal tender of India, कोई भी सिक्का, कोई भी bank note जो उधार चुकाने के लिए, पेमेंट करने के लिए legally valid माना गया है भारत सरकार और RBI के द्वारा, वही legal tender कहा जाता है, इनको मना नहीं कर सकते है, कोई आप मुझे साब बोल दोगे, मुझे रुपे में ही पेइमेंट चाहिए है, क्योंकि रुपे लीगल टेंडर है, डॉलर लीगल टेंडर नहीं है, या वो नकली नोट जो अब मारकेट में बिखते हैं, वो लीगल टेंडर नहीं है, आप कोई और चीज देना चाहो लीगल टेंड़र है नहीं, bitcoin लीगल टेंडर है, crypto currency, नो, नो, ऍटिया में bitcoin, crypto currency, legal tender नहीं है, पर सर लोग खरीदते बेचते हैं, वो टीवी पर influencer, YouTube पर influencer आते हैं, वो कहते हैं, यह coin खरीद लो, वो coin खरीद लो, क्या करूं सर, बेटा, वो भी legal टेंडर नहीं है crypto currencies में trading हो सकती है जैसे आप एक जमीन खरीदते हो सस्ते में खरीदा बात में महों में बेच दिया इसे कहते है ट्रेडिंग करना ऐसे ट्रेडिंग कर सकते हो पर उसे पेयमेंट करने के लिए इस्तमाल नहीं कर सकते, क्या आप कहीं पर छोले बटू रेखाने गए और बोल रहे हो कि भाईयक, how much bitcoins do you want, वो गएगा यह bitcoin, bitcoin नहीं, मेरेको 60 रुपे देदो, काम कतम, no bitcoin, only cash, वहाँ पर वो legal tender नहीं है, trade कर सकते हो, आज सस्ते में खरीद कर महंगे पर बेचो, यह कर सकते हो, but you can't use it for currency payments, as simple as that, यह, they cannot be refused by, legal tender currency cannot be refused by any citizen, क्योंकि उनकी fiduciary guarantee है, fiduciary backing है, sovereign guarantee है, और बस इतना ही नहीं, यह representative note है, आज हमें बड़े-बड़े metal के सिक्कों की दरूवत नहीं है, हम एक छोटे कागस के टुकड़े से भी बड़े अरसानी से payment कर सकते हैं, public payment कर सकती है, तो अब यह substitute बन गए है, वो पहले जो metallic currency होती थी ना, सोने और चांदी की जो currency होती थी, उनके substitute बन गए है, जैसे ऐसे दुनिया के अंदर paper currency print करना आसान हुआ है, comfortable हुआ है, convertibility बहुत असान हो गई है, वैसे वैसे अब हम यह paper currency यूज़ करते हैं, जिसको हमने fiat currency आपको बताया है, क्या कहा जाता है, gold और coin, उनके साथ problem यह थी, कि उनकी value, सोना महंगा होता जा रहा था, चांदी महंगी होती जा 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 जी थी, सरकार इतनी कहां से लाईगी, खोदी सोची है, a better trick is to create a money which is representative, जो represent कर रहा है, यह कागस का टुपला 500 की value को represent कर रहा है, तो आज हमारे हाथ में representative paper currency है, जो यह 500,000, 2500 का 100 का note है, ताकि हमारी economy में यह paper currency को हम circulate कर सके है, money supply क्या होता है, money aggregates क्या होता है, बड़ी असानी से यह सारे aggregates समझा दूँगा, पूरी बड़ी प्यारी से एक table बनाईए आपके लिए मैंने, currency and circulation, demand deposit, time deposit, money aggregates बहुत ही जादा important topic है, बहुत ही जादा important topic है, और जितना important है उतना ही जादा difficult है, इतना मुश्किल हो जाता है इस topic को समझ पाना, narrow money, reserve money, M0, M1, M2, M3, M4, क्या है ये, it is so difficult to crack it, but I will make it easy, क्योंकि मेरी series है Indianomics, which is actually easynomics, तो अब शुरू करते हैं इस topic के साथ, 1967 तक, हमारे देश का जो central bank है, RBI, उसने अलग-अलग time पर, अलग-अलग methods निकाले हैं, देश में कितनी circulate हो रही है currency, कितना पैसा circulate हो रहा है, उसको नापने के लिए, ठीक है, 1967 और उससे पहले, RBI सिर्फ M को देखता था, M मतलब money, जो हमारे साथ, जो जनता के साथ money with public है, उसको देखता था, money with public, money with public, M जिसको कहते हैं, इसको देखता था, 1967 तक, कौन? RBI, जिसमें आपका जनता के पास, जो bank account में पैसा है, जो जेब में पैसा है, उसी को देखा जाता था, और हमने bank account में भी हम लोग पैसा जमा कराते हैं, अमारे पास क्या क्या होता है, cash होता है, या हमारे पास bank में पढ़ा होता है, bank में दो टाइप के account होते हैं हमारे पास, normally, simply, current account वो businessman खुलवाते हैं, जिसमें पैसा लगातार आता जाता रहता है, और दूसरा होता है, savings account, दूसरा होता है जी, savings account, ये दो account नॉर्मल हैं हमारे होते हैं, 1967 तक, RBI जब money supply नापता था, तो बस इसे ही नापता था, फिर RBI ने का, अरे, पैसा तो और भी तरीके से हमारी market में घूम रहा है, जिसमें time deposit भी है, fixed deposit, recurring deposit भी है, मतब actually आप अगर bank में पैसा जमा कराते हो ना, आप इन चार चीज़ों में ही कराते हो, कुछ होते हैं short term, और कुछ होते हैं long term, short term में दो आते हैं, जिसमें current account अभी उपर आपको लिखा, मैंने बताया, दूसरा होता है savings account, जिसमें जब चाहे तब पैसा निकाल लो, ATM मशीन से दाके पैसा निकाल लिया, किसी को पैसा transfer कर दिया, जब चाहे तब, long term के अंदर बावू होते हैं, fixed deposit and recurring deposit, मान लो आपके पास 10 लाख रुपे कहीं से आया, और आप चाहते हो हर महीने ब्याज कमाना इस पर, कि मुझे कुछ करना ना पड़े, और महीने कुछ पैसा मेरे पास आता रहे, 10 लाख भी मेरा protected रहे, और उस पर भी कुछ interest कमाऊ हो हर महीने का, तो आप FD करा सकते हो, दूसरा option है आपके पास RD कराना, RD का मतलब है recurring deposit, recurring, recur, बार-बार पैसे डालना account में, recurring deposit के अंदर आप कुछ पैसा हर महीने इंवेस्ट करते हो, जैसे 10,000 रुपे हर महीने का डाल रहे हो 5 साल तक, 5 साल के बाद वो 10,000 पर मन्त, मतलब 60 महीने तक आपने दिया, वो तो आपको मिलेगा ही मिलेगा, आपको उस पर interest भी मिलेगा, compound होकर, मतलब पैसा ही पैसा होगा, such a good investment opportunity, तो यह आपका long term type के investment, और short term time के investment, दोनों type के investment आप कर सकते हो, अब यह जो सारा पैसा circulate हो रहा है, एकॉनमी में पैसा घूम रहा है, RBI time to time देखता रहता है, कि कौन सा पैसा जादा circulate हो रहा है, लोगों के हाथ में cash है, या उन्होंने bank में पैसा डाला हुआ है, तो इस method को RBI follow करता है, 1967 तक सिर्फ वो cash और bank में balance आप देखता था, 1967 से 67 से 70 तक, मतलब 1977 तक, उसने एक और method follow किया, aggregate money resource का, पर 1977 के बाद, 1977 के बाद, उसने एक नया method follow करना शुरू किया, 1967 से 1977 तक अलग method होता था, 67 से पहले तो सिफ M देखा जाता था, 67 से 77 तक AMR देखा जाता था, ये कोई पूछेगा नहीं exam में, aggregate money resource, 77 के बाद से आप इसे चार पार्ट में, M1, M2, M3, M4 मैं break करके देख रहे हो, अब ये मैं समझा रहा हूँ आपको, कि 77 के बाद से M1, M2, M3, M4 होता क्या है, देखो money की जो market में supply हो रही है, पैसा जो घूम रहे है market में, circulate हो रहे है जनता के हातों में, this is called the money supply, ये मैंने आपको बताये था, liquidity होनी चाहिए market में, liquidity मतलब कौन सा पैसा, तुरंट आप cash में convert कर सकते हो, जैसे मैंने बताये था, एक glass में पानी है, तो तुरंट उसे पीपा होगे, बरफ को पिखलने में time लगेगा, पानी जादा liquid है, बरफ illiquid है, ऐसे cash सबसे जादा liquid होता है, क्योंकि तुरंट payment कर सकते हो, वैसे gold और property के कावज़ थोड़ा कम liquid है, क्योंकि उसमें time लगता है, cash में convert करने के लिए, अब जो यह M1, M2, M3, M4 formula है, यह मैं logic समझाता हो, होता क्यों है, पहले तो M0 समझो, जो इन से अलग है, M0 को monetary base कहते हैं, हमारे देश का, मतलब जो भी पैसा CIC में है, CIC का मतलब है, currency in circulation, कि आपके पास जो जो पैसा है, जैसे आपके जेब में जो पैसा पड़ा हुआ है, आपके bank account में जो पैसा पड़ा हुआ है, जो भी currency circulate हो रही है, that is looked at in M0, M0 को क्या कहा जाता है, monetary base, हमारे देश का जातर पैसा जो घूम रहा है, circulate हो रहा है, यह आपको macro economics की 12 class की book में देखने मिलता है, M0 is the base, हमारी economy में कितना cash इस टाइम पर circulation में है, वो आपको M0 में देखने मिलेगा, M0 को reserve currency भी कहा जाता है, reserve money भी कहा जाता है, M0 को base भी कहा जाता है, M0 को high powered money भी कहा जाता है, M0 को basic money भी कहा जाता है, M0 को primary money भी कहा जाता है, और M0 को monetary base भी कहा जाता है, देखिए कितना कुछ इसके लिए इस्तमाल किया जाता है, इन सारे नामों से बुलाया जाता है M0 को, अल राइट, अब M0 आपका monetary base है जितना भी currency circulate हो रहा है पैसा circulate हो रहा है हमारी economy में वो कहां पर आएगा जी वो आएगा M0 के अंदर currency which is in circulation will come under the concept of M0 high powered money जिसे हम कहते हैं ठीक है या reserve money जिसे हम कहते हैं अब M0 समझा आपने क्या है M0 बहुत जादा amount में होता है इसके आगे एक M1 नाम का concept है M0 पर फिर से आऊंगा पर एक M1 नाम का concept है पहले वो आपको मैं समझा दू M1 M1 का मतलब है currency जो market में घूम रही है जो लोगों के हाथ में पैसा है note के form में और sikकों के form में coins के form में यह होता है M1 plus demand deposit held by the commercial banks plus other deposit held by the RBI अब आप कहोगे सर यह क्या बोल दिया आपने इतना कुछ समझ नहीं आया देखो मैंने आपको बताया कि RBI ना अलग-अलग वर्ग में classify कर रही है पैसे को एक classification है M0 का जिसमें आता है currency in circulation एक classification है M0 का जिसमें आता है currency in circulation M0 के अंदर आपको जो पैसा economy में घूम रहा है वो सब देखने मिलता है M0 के अंदर currency in circulation देखने मिलता है CIC यहाँ पर लिखा है M0 के अंदर bankers deposit देखने मिलता है with RBI मतलब SBI, PNB HDFC इन bankों ने RBI के पास अगर कुछ अपना पैसा रखा हुआ है तो वो bankers deposit कहा जाता है और third है other deposit with RBI और भी कुछ पैसा अगर RBI के पास deposit के तौर पर पड़ा है तो उसे other deposit with RBI कहते हैं बहुत छोटा component होता है very small, very minuscule number यह आपका M0 की definition में आ जाता है M0 जो जादतर पैसा हमारी economy में circulate हो रहा है घूम रहा है उसको बताता है यह आपके M0 में देखने मिलेगा M0 के अंदर पहला currency in circulation जो पैसा note और सिक्कों में घूम रहा है दूसरे बैंकों का जो RBI में पैसा पड़ा है जैसे SBI, HDFC, PNB वगेरा वगेरा और तीसरा other deposit अब आप कहोगे सर other deposit में आता है other deposit में आता है ऐसी semi government institutions का पैसा जैसे की कोई primary dealer है primary dealer का मतलब है जो आपके रुपे को dollar dollar को रुपे में convert करने की कोशिश करते है और आपको पैसा उधार पे देने की कोशिश करते है तो ऐसी कोई semi government institution है कोई भी financial institution है उसने RBI के पास पैसा रखा हुआ है अब बैंकों का पैसा पड़ा है RBI के पास वो तो हमें समझ आ गया ऐसी कंपनिया जो bank नहीं है जो primary dealer है जो पैसा convert कराने में मदद करती है dollar का रुपे, रुपे का dollar करवाने में मदद करती है तो उन्हे primary dealer कह रहाता है और वो organization जो आपको securities खरीदने और बेचने में मदद करती है securities खरीदने और बेचने का मतलब है कि आप चाहते है government bond खरीदना तो कोई agent होगा जिससे खरीदना चाहोगे उस agent को ही primary dealer कहेंगे उस agent को ही primary dealer कहेंगे primary dealers का पैसा जो RBI के पास पढ़ा है वो यहाँ पे आता है दूसरे देशों के central bank का जैसे central bank US का है federal reserve उसका अगर कोई पैसा RBI के पास पढ़ा है तो वो other deposits में जाएगा या कोई भी international agency जैसे IMF World Bank का पैसा अगर RBI के पास पढ़ा है तो वो यहाँ पे जाएगा तो अब याद कर लेना M0 में क्या आता है currency in circulation bank deposit with RBI and other deposit with RBI अब चलते हैं जी M1 में M0 में तो हमें समझ आ गया क्या आता है अब हम चल रहे हैं M1 में M1 के अंदर currency वही currency आ रही है जो आप सिक्के या note के form में देख रहे हो M1 के अंदर आ रहा है जो bank कों के पास demand deposit पढ़ा है जैसे आपने ICICI के पास या आपने HDFC के पास या अपने PNB के पास या आपने SBI के पास जो पैसा अपने savings account current account में रखा हुआ है जो आपने पैसा आप बैंक में पैसा जमा कराते हो और आप पोस्ट ऑफिस में पैसा जमा कराते हो सर पोस्ट ऑफिस से तो पोस्ट ऑफिस से तो लेटर भीजा जाता है सर पोस्ट ऑफिस में थोड़ना पैसा जमा कराते हैं जी हां पोस्ट ऑफिस में भी सेविंग्स अकाउंट ओपन किया ज यह savings करने के लिए पैसा जमा करा सकते हो जो आपने bank account में पैसा जमा कराया है बच्चे वह पैसा आपका demand deposit या time deposit के फॉर्म में आपको देखने मिलता है आई repeat जो आपने bank accounts में पैसा जमा करा है वह यह तो savings account या current account जैसे short term nature का होगा मैं short term क्यों कहे रहा हूँ मेरे savings account में पैसा पड़ा है मेरे पास एक ATM का आड़ा में दिखाऊंगा नहीं और मेरे पास एक ATM का आड़ा उसका इस्तेमाल करके मैं तुरंट अपने bank account से पैसा निकाल सकता हूँ एकाउंट के लिए उसको तुरंट निकाल के कही और डिपॉजिट करने के लिए अपने बिजनेमाइं यूस करने के लिए तो जो भी अईसे शॉर्ट टर्म नेचर की ओते हैं वह demand deposit कहे जाते है on demand निकाल सकते हो, जब मन किया तब निकाल सकते हो, और fixed deposit और recurrent deposit कुछ time के लिए fixed होते हैं, आप banks के सामने भी FD और RD खुलवा सकते हो, post office में भी 5 साल की monthly investment scheme, multi-income scheme, अलग-अलग schemes होती हैं, जिसमें आप पैसा जमा करा सकते हो, M0 बताए था मैंने आपको M0 के अंदर currency in circulation आ रहा था, RBI के पास जो भी bankों का deposit पढ़ा था, और RBI के पास जो भी other deposit पढ़ा था, वो आ रहा था, M0 के अंदर M1 के अंदर currency in circulation आएगा, ये tick mark आप देखो, और bankों के पास जो demand deposit पढ़ा है, वो आएगा, और जो भी RBI के पास other deposit पढ़ा है, वो आएगा, तो M1 के अंदर ये चीज़े count की जाते हैं, क्यों classify करने का तरीका है, बताने का तरीका है कि हमारे market में M1 के अंदर कितना पैसा घूम रहा है जो सबसे हम primary form सबसे basic form, सबसे पहली form मानते है अच्छा, अब M2 देखते हैं, M2 के अंदर demand deposit बैंकों के साथ और post office में भी अगर आपका कोई demand deposit पढ़ा है current account, saving account में पैसा पढ़ा है तो वो आता है, यहाँ पर क्या हुआ कि M1 के अंदर सिफ currency in circulation and demand deposit with banks आ रहा था, M2 के अंदर currency in circulation demand deposit with bank and demand deposit with post office यह दोनों आने लगा demand deposit को आप saving deposit भी कह सकते हो post office में भी savings हो सकती है तो अब मैं आप से सीधा सवाल पूछता हूँ दोनों मेंसे जादा quantity of money किस में आईगी, M1 के अंदर आईगी या M2 के अंदर आईगी बहुत logic, मतलब basic सवाल है मैं अगर अभी भी clear नहीं हो, समझ नहीं आया तो आपको बहुत simple question पूछा है मैंने, कि दोनों मेंसे पैसा किस में जादा होगा, M1 में, M2 में आरे, एक extra चीज जुड़ी है M2 के अंदर, M1 के मुकाबले, मुझे बताओ एक extra चीज जुड़ी है M1 के अंदर, M2 के मुकाबले yes or no, तो quantity of money M2 में जादा होगा M1 के मुकाबले, yes or no quantity of money किस में जादा होगा, M2 में जादा होगा, क्यों, क्योंकि साफ दिख रहा है, demand deposit with post office has been newly added साफ दिख रहा है और क्योंकि हमें ये साफ तोर पे दिख रहा है कि ये add किया गया है, नया add हुआ है, quantity of money will be way, way, way more, जैसे मैं example दो आपका M1 के अंदर 100 quantity of money है 100 quantity of money है और demand deposit है 20 के, 100 मतलब मान लेते है 60-40 ये भी 60-40 है, same ही चीज़ है बट यहा 20 की चीज़ add हो गई है तो ये 120 हुआ तो quantity of money यहाँ पे साफ था, ये 20 भी increase हो गया, ये 20 भी आके जुड़ गया, add हो गया तो क्या quantity of money बढ़ा के नहीं बढ़ा अफकोर्स बढ़ा, अफकोर्स बढ़ा, एक और चीज़ देख लेते हैं अब हम चल रहे हैं M3 की और M3 में RBI देखने की कोशिश करता है कि currency in circulation, जो 60 था वो कितना है, demand deposits जो हमारे bank और bank मतलब सरकारी, private, foreign सारे bank, जो इंडिया में operate कर रहे हैं उनके पास कितना पैसा है और time deposits आपकी FD RD, OD, इन सब में कितना पैसा पढ़ा है time deposits, FD, RD long term investment जो होती हैं उनमें कितना पैसा पढ़ा है मैं RBI governor हूँ, मैं आपको बतारूँ कि हमारे M3 में इतना पैसा पढ़ा है तुरंत समझ जाना चाहिए कि कितना currency circulate हो रही है और कितना bank में पैसा है short term और long term के अंदर M3 बोला, तो post office नहीं बोला मैंने post office की बात ही नहीं करी मैंने M3 बोला, तो मैंने कहा इतना currency circulate हो रहा है इतना bankों में demand deposit और time deposit के तौर पर पढ़ा है तुरंत सुनके समझ आ जाना चाहिए आप सब लोग future I.S. I.P.S. officers तुरंत सुनके समझ आ जाए कि मैंने क्या बोला था what have I just said clear है तुरंत क्या बोला था clear होना चाहिए M4 M4 में भी वही currency in circulation वही 60 रहेगा banks के पास जो demand deposits है banks के पास जो time deposit है post office के पास जो demand deposit है post office के पास जो time deposit है यह सब आ जाएगा in this way आपको देखने मिलेगा 60, 40, 60, 40, 100 140, 160, 185 quantity of money किस में सबसे जादा आया अब RBI governor पूछ रहे है अपने junior से के भाई यह बताओ कितना पैसा circulate हो रहा है economy में वह बोलेगा sir M1 में 100 circulate हो रहा है RBI governor तुरंट समझ जाएगा अच्छा currency in circulation और demand deposit with banks मिलाकर इतना है 100 है M3 कितना है sir M3 हमारा 140 है RBI के governor तुरंट समझ जाएगे अच्छा कि हमारे currency in circulation plus bankों में जो पैसा जमा है जो जनता जेब में पैसा लेके घूम रही है और जो जनता bankों में जमा करा के घूम रही है वो मिलाके 140 है आज वैसे post office जादा relevant नहीं रहे post office को भी post payment bank में convert कर दिया है आज के time में it is not very relevant बहुत जादा कोई relevant नहीं बचाएए post office इसी लिए post office के अंदर जो पैसा पड़ा है ना अपका post office के अंदर the amount which is there इसको हम बहुत कम quantity में देखते हैं मतलब कोई drastic quantity नहीं होती हो M0, M1, M3 हमारे लें important होते हैं M2, M4 की वो उतनी importance नहीं है question क्या बनेगा exam में question बनेगा कि M1 के अंदर जादा quantity of money है in comparison to M4 answer बताओ देखकर खुद बताओ true or false TIF लिखो M1 के अंदर जादा quantity of money है M4 के मुकाबले मतलब साफ दिख रहा है 100 रुपय लिखा है एक जगे एक जगे 185 लिखा है 100-180 से बड़ा हो नहीं सकता this is not true this is false यह हो गया false ULTA बोलता M4 is greater than M1 तो यह सही होता then it would have been correct then it would have been the right thing to say that's the opposite it's not true on the contrary it's not true M1 is not greater than M4 M4 is greater than M1 कैसे? यह देखो na 185 is greater than 100 अब समझाया कैसे classify किया जाता है और क्यू classify किया जाता है classify करने का तरीका है अलग-अलग तरीके से आप बता रहे हो समझा रहे हो बोल रहे हो बता रहे हो like that for that purpose तो bank और post office में पढ़ा हुआ पैसा आप इस तरीके से classify कर सकते हो just to explain in economic terms की क्या देश के सूरते हाल है क्या situation है अब एक और चीज मुझे एक बात बताओ आप अगर demand deposit में पैसा रख रहे हो वह liquidity वाला concept आ गया मैं ना cash में पैसा है मेरे को अभी कुछ खाने का मन हो रहा है इस class की खतम होने के बाद मैं तुरंत किसी दुकान पर जाओंगा बोलूँगा कि भाईया ये लो 100 रुपीस ये लो 200 रुपीस मेरे को कुछ खिला दो ठीक है ना ठीक है ना मैं जाके बोल सकता हूँ ऐसा वो मुझे बोलेंगा ठीक है cash दो मैं उसे सोने की इट पकड़ा दू इसका क्या करूँगा मेरे को किसी ज्वेलर के पास जाके पिखलानी पड़ेगी तब जाके मैं इसको convert करूँगा आप cash दो मुझे क्योंकि वो चाहते हैं तुरंत easily usable form में कोई पैसा उनके पास हो और मैं अगर उन्हें बोल दू कि मैं अपनी FD आपके नाम करता हूँ अरे fixed deposit टाइम जो time deposit होते हैं fixed deposit हो गया recurring deposit हो गया वो कुछ time के लिए fix होते हैं उन्हें ऐसे break नहीं करवा सकते आप you can't break them so easily you will be charged some penalty आपका पैसा जो रखा है उस पर penalty कटेगी इसलिए लोग time deposit असानी से निकाल नहीं सकते हैं और निकालते हैं भी नहीं क्योंकि उनका purpose है कि वो लंबे समय के लिए save किया जाएगा they will be kept for a long period of time they are not very liquid they are not very liquid और जैसे जैसे M1 से M4 की तरफ फासला जा रहा है आप देखो time deposit बढ़ते जा रहे है कहीं पर post office के time deposit अड़ हो रहे हैं कहीं पर bank के time deposit अड़ हो रहे हैं तो liquid मतलब तुरंत use करने की situation में सबसे ज़्यादा M1 में liquidity होती है फिर M2 में होती है फिर M3 में होती है और फिर M4 में होती है क्या बोला मैंने सबसे ज़्यादा liquidity M1 में होती है गलत यही तो wrong notion है आप से दो question बनेंगे और अभी सुन लो शांती से क्या question बनेंगे आप से बोला जाएगा quantity ascending order में लगाओ बढ़ते हुए करम में तो quantity M1 में बढ़ती है पैसे की फिर M2 में, फिर M3 में फिर M4 में फिर question बनेगा कि liquidity ascending order में लगाओ तो सबसे ज़्यादा liquidity आपको M1 में देखने मिलेगी M1 में देखने मिलेगी उससे कम liquidity M2 में देखने मिलेगी उससे भी कम liquidity M3 में और सबसे कम liquidity M4 में It is having lowest और M1 is having highest तो ascending order में लगाना है आपको तो यह हो गया M4, M3, M2, M1 Ascending मतलब घटे से बढ़ते हुए क्रम में नहीं समझाया? एक और बार समझा देता हूँ कि यह देखो इस तरफ liquidity बढ़ रही है liquidity बढ़ रही है सबसे कम किस में है? M4 में है lowest फिर M3 में है फिर M2 में है और M1 तो तुरंत इस्तमाल कर सकते हो M1 को तुरंत इस्तमाल कर सकते हो तो most liquid M1 है उससे कम liquid M2, उससे भी कम liquid M3 least liquid M4 और यही quantity of money की बात करते है तो most quantity M4 में है उसके बाद M3 में है फिर M2 में है और फिर M1 में है In terms of quantity तो अभी तो मैंने ये उपर और नीचे जाते हुए diagram आपके लिए बनाए है तभी तो ये मैंने image आपके लिए रखी है ये आपको मैं share भी कर दूँगा तभी मैंने रखी है आपके लिए अब समझें quantity और liquidity पर question बन सकता है तो इसको कहा जाता है हमारे देश का aggregate money resource और इसी को आप ऐसे M1, M2, M3, M4 में बाटके देखते हो ठीक है ना एक और मुद्दे की बाद narrow money, broad money क्या होता है इस पर question बन सकता है क्योंकि ये आपके exam में आता रहता है narrow money M1 और M2 को कहते है technically तो M1 को कहते है narrow मतलब बहुत limited form of money सबसे limited M1 ही तो है इसे narrow money कहेंगे पर ये सबसे liquid होता है सबसे जल्दी इस्तमाल होने लायक होता है quantity कम होती है कोई चीज narrow है, संकरी है, छोटी है अभी मेरा हाथ, मैं जो area दिखा रहा है it is very narrow, this is very broad और इसमें क्या आएगा M3 आएगा, M4 नहीं M3 आएगा, M3 को broad money कहेंगे technically M3 को broad money कहेंगे योगि जो post office के पास जो पैसा होता है न, वो कोई बहुत ज्यादा quantity में नहीं होता बहुत बड़ी quantity में नहीं होता इसलिए M3 को broad money कहा जाएगा, जनता के पास जो पैसा है, plus demand deposit plus time deposit with bank M3 वाला, यह आपको देखने मिलेगा, अमारी देश की liquidity को दर्शाता है that liquidity is not very high, but quantity is very high quantity of money is very high बस यह देखना था हमाँ अब कुछ से question करेंगे self introspection सबसे द्यादा liquidity किसमे होगी सबसे द्यादा liquidity होगी M1 में सबसे द्यादा quantity of money कहा होगा वो होगा M4 में broad money किसको कहते है जिसमें सबसे द्यादा चीजह है M4 नहीं होगा, M3 होगा योगि post office में ज्यादा कोई significant amount में पैसा नहीं होता, तो इसे BM कहेंगे broad money, सबसे कम quantity of money कहां पे होगा, M1 में, narrow money, पस ये सवाल आप से पूछे जा सकते हैं, जो कि अब आपको समझ आ गए है, money multiplier एक term है, economics का, basically हमारी अर्थ वहस्था में पैसा घूमता है, circulate होता है, पैसे से पैसा बनाया जाता है, पैसे से प बैंकों में जमा कराते हैं, आप जाते हैं बैंकों में पैसा deposit करने के लिए, उस deposit किये गए पैसे को bank आगे, loan में देता है, credit पे देता है, उधार पे देता है, और क्योंकि उसने उसको loan पे दिया, credit पे दिया, उधार पे दिया, तो वो आगे उसको loan पे चढ़ा दिया, जि आगे बढ़ा कर आगे और जादा उसे increase करके कैसे देश के अंदर economic growth और credit creation को बढ़ावा दे सकते हैं money multiplier क्यों देखना है money multiplier हमें देखना होता है कि कितना effect हो रहा है मतलब अगर economy में एक रुपिया डाला जा रहा है तो वो कितनी बार multiply हो रहा है कितनी बार आगे बढ़ रहा है इसको money multiplier या money multiplier effect कहते हैं जैसे example से समझाता हूँ आपको मैं एक example समझिए कि हमारी economy के अंदर 4% reserve ratio है reserve ratio का मतलब है जो पैसा banks को अपने पास reserve में रखना पड़ रहा है और बाकी पैसा वो loan में घुमा दे रहे हैं 4% उन्हें reserve में रखना पड़ रहा है reserve ratio 4% रखने से क्या होगा money multiplier effect किस प्रकार जन्मेगा देख लेते हैं एक बारी one upon CRR formula होता है money multiplier का अब आप कहोगे सर ये तो पल्ले नहीं पड़ रहा क्या है money multiplier कैसे आपने one upon CRR दिखा दिया money multiplier measures the maximum amount of commercial bank money that can be created by a given unit of central bank money कि central bank जो है RBI जो है अपने rules regulation से हमारे देश के scheduled commercial banks IDBI, PNB, HDFC को कितना permit करता है कि वो पैसा हमारी economy में घुमा सकते हैं loans के तोर पे और जब भी ये reserve ratio जादा होता है money multiplier कम होता है जब भी reserve ratio कम होता है money multiplier जादा होता है अभी भी मुझे पता है काफी लोगों को ये बात पढ़ ले नहीं पड़ी होगी तो एक formula और एक example से समझेंगे आसान बाश्या में समझ आ जाएगा तो देखो RBI ने कहा है कि हमारे देश में जितने भी bank है उन्हें 4% पैसा reserve में रखना है जितने भी bank है अपने पास reserve में और reserve में क्यों रखना है कि कल जाके customer मांगने आएंगे कि हमने जो पैस deposit किया था लाओ वापस करो तो आप उन्हें पैस वापस कैसे करेंगे सारा पैस reserve में रखा जाता है ताकि bank हमेशा stable रहे आप 4% रख सकते हो रखने के लिए तो 2% भी रख सकते हो रखने के लिए तो 10% भी रख सकते हो as per the rules of RBI यह 4 और 2 मैंने क्यों रखा है मैं बताता हूँ पहले आप 4% के साफ से समझो अब money multiplier का concept है 1 upon CRR CRR का मतलब है कितना पैसा आप आपने reserve में रखा है reserve ratio जो है आपका या cash reserve ratio जो है आपका कितना पैसा आपने reserve में रखा है 4% है तो 4% reserve ratio theoretically 25 times return generate करेगा कि for example 4% का मतलब है 4 upon 100 4 और 100 को अगर काटोगे तो 1 by 25 आया fraction देखो 1 upon 1 by 25 इसको अगर आप करोगे तो 25 आएगा मतलब money multiplier 25 है मतलब 4% reserve ratio रखने से 25 गुना पैसा आगे बढ़ा है लोगों को लोन पे मिला आएक इनसान से दूसरे इनसान को लोन पे मिला और पैसा आगे multiply होता रहा अगर 100% CRR होता अगर 100% CRR होता cash reserve ratio होता reserve requirement होती तो एक रुपिया भी आगे लोन में नहीं दिया जाता बैंकों के द्वारा RBI ने कहा 100% कर दो जब जितना पैसा लोग deposit कर रहे हैं बैंक अपने पास रखेंगे लोन में एक रुपिया भी नहीं देंगे अगर 100% reserve ratio बना दिया तो एक रुपिया भी create नहीं होगा money multiplier will be zero और अगर मान लेते हैं इसे हम 1% कर दें तो 100 गुना money multiplier हो जाएगा 1% अगर आप कर दें तो 100 गुना money multiplier हो जाएगा मतलब से 1% पैसा reserve में रखा है बाकि सारा पैसा loan में घुमाया जा रहा है और उस पैसे से ही पैसा कमाया जा रहा है तो वो पैसा multiply हो रहा है any number of times वो पैसा multiply हो रहा है many number of times 100% CRR पर इसका मतलब है कि deposit में जो पैसा लिया है bank ने वो आगे loan पर नहीं दे सकता और 1% अगर हो तो मतलब आपका साजो भी जाधतर पैसा आ रहा है वो loan देने में ही जा रहा है अब loan ही नहीं मिलेंगे तो bank क्या करे बैंक कहां से चल पाएंगे अगर loan ही दिपाएंगे वो वो पैसा ही कमाते हैं loan देकर loan पर उन्हें इंटरेस्ट कमाने का ब्याज कमाने का मौका मिलता है तो वो तो उनके पैसे कमाने का एक major source एक बड़ा जरिया है तो वो छोड़ नहीं सकते इस चीज़ को तो CRR कभी भी 100% नहीं होता तभी मैंने 4% का example दिया अगर 4% है तो 25 गुना हो गया जहां पर भी CRR एक से जादा है मतब एक रुपया लगा के एक रुपया बनाया जा रहे है वो एक functional system माना जाता है और जितना बढ़ता रहेगा जितना multiply होता रहेगा वो दिखाएगा कि economy क कि हालत कितनी अच्छी है इन रियालिटी 25 नहीं होता है इन रियालिटी तो काफी कम होता है क्योंकि क्या है ना पैसा अगर आगे बैंक लोन पर देता है तो कई बार पैसा NPA हो जाता है non performing asset विजह मालिया जी नीरव मोजिदी जैसे लोग पैसा ले तो लेते हैं पर वापस नहीं कर रहे और जब वापस नहीं कर रहे है तो खुद सोचिए एक बात सोचिए ध्यान से कि जब वो पैसा वापस नहीं करेंगे तो क्या बैंक ने जो औरिजिनली पैसा लोन पर दिया था वो उन्हें वापस मिल पाएगा नहीं और क्योंकि उन्हें वो वापस नहीं मिल होगा NPA से एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है दूसरी प्रॉब्लम है बैंकिंग पेनेट्रेशन इंडिया का बड़ा पूर है ऐसा नहीं है कि बहुत सारे लोग लाइन लेके खड़े हैं लोन लेने के लिए इंडिया के अंदर only few people who can afford to take loans from banks अर टेकिंग लोन जो बैंक से लोन ले सकते वरना ज्यासतर लोग अपने local money lenders से साहू कार से अपनी ज्वेलरी गिरवी रखकर अपने घर के कागस गिरवी रखकर पैसा लेना पसंद करते हैं जिसे हम कहते हैं unorganized market से जो की नहीं होना चाहिए बैंकों से पैसा लोग है नहीं वापस कर पाया कोई बात नहीं अलग-अलग देश के कानून है जो आपको बचाएंगे आपको प्रोटेक्ट करेंगे ऐसी सिचुएशन में या आपका पैसा रिकावर करने में या आपको पैसा क्या केते हैं से स्टेबल रखने में मदद करते हैं बट अन और्गनाई सेक्टर का क्या हो आजाएगा आपका घर कबजा घर के चला जाएगा क्यों कि आपने गिरवी लिया था पैसा गिरवी रखा था आपने property गिरवी रखी दिया और पैसा लिया था वो तो जो owner है the person now who owns जिसका पैसा चुका नहीं पारे वो तो आपका घर चीन लेगा इसलिए कहा जाता है organized sector से lending जादा होनी चाहिए ये बात समझा है सबको yes or no and a small request to all of you please like the video जीचे एक जो thumbs up का button होता है मैं चाहता हूँ जादा से जादा लोग इस session को देखे और वो तब ही हो पाएगा जब जादा लोग like करेंगे जब जादा spread होगी है वीडियो तब मेरा वो जो मकसद है वो पूरा हो पाएगा अब एक और question जो बन सकता है आपके प्रेलिम्स exam में कि cash reserve ratio चो अगर 4% ना होकर 2% होता 4% मैंने बोला money multiplier money multiplier 25 था 25 गुना हो रहा था पैसा अगर 1% है तो कितना होगा 1 है तो मैंने बताया 1 upon 100 यह 100x हो गया 100x money multiplier अच्छा होगा 10% हो 10% है तो 1 upon 1 upon 10 यह हो गया आपका 1 upon 10 हो गया आपका 10x 10x money multiplier तो मतलब आपको एक देखने मिल रहे pattern कि जहाँ पर आपका reserve ratio बढ़ रहा है 10 हो रहा है वहाँ पर money multiplier कम हो रहा है वो यह देखो कम हो गया जहाँ पर आपका reserve ratio कम हुआ वहाँ पर आपका money multiplier बढ़ गया यह prelims के अंदर बहाँ ही शानदар बहाती सुन्दर सवाल बन सकता है आपके exam यह बात आप याद रखेगा बहाँ ही सुन्दर सवाल बन सकता है आपके exam में it means that if the reserve ratio is high the money multiply will be low and the banks will need to keep more money in reserve i said something which i am going to repeat again i said if the reserve ratio is high then the money multiply will be low because banks will have to keep more money in reserves bank ko zyadha paisa reserve mein rakhna pata money multiply नहीं हो पा रहा कम हो पा रहा जितना normally होता है उससे भी कम हो रहा है ठीक है ना इसी वज़े से banks जादा पैसा lend नहीं कर पाएंगे businessmen को individuals को अगर reserve ratio high हुआ तो एक stable amount में reserve ratio maintain करने की जरूरत होती है एक stable amount में ही commercial banks को आगे loan पैसा देना चाहिए और कुछ पैसा reserve में रखना चाहिए cash reserve ratio या required reserve ratio के अंदर रखना चाहिए और money multiplier और cash reserve ratio का रिष्टा क्या कहलाता है यह ultra रिष्टा कहलाया जाता है money multiplier equals to one upon CRR ठीक है न यह बात याद रखेगा या CRR equals to one upon money multiplier यह भी आप याद रख सकते हैं क्योंकि यह defense exams में पूछा जा चुका है वो यू-पी-ए-स ही conduct कराता है तो prelims के अंदर फिर से इस पर सवाल आने की गुंजाईश बहुत जादा बढ़ जाती है इसलिए इसको गलती से भी हलके में मतलेना एक functional economy में money multiplier हमेशा एक से जाधा होता है CRR हमेशा 100% से कम होता है वरना अगर CRR 100% कर दोगे bank पैसा देगा इसको देई नहीं पाएगा खुद अपने पास ही रखके बैठा रहेगा बैठा रहेगा तो पैसे कमाएगा कहां से तो देखा जाएगा यह आपका inversely proportional है directly नहीं inversely proportional है money multiplier and CRR inversely proportional है money multiplier indirectly improves the economic development of the country जैसे ऐसे economic development बढ़ता है वैसे वैसे money multiplier भी सुधरता है लोगों का consumption बढ़ता है लोग जादा loan ले पाते हैं और money multiplier सुधार करने के लिए क्या करना चाहिए आपको गाउं गाउं जाकर banking penetration सुधारना चाहिए लोगों को जानकारी देनी चाहिए कि bank से loan सस्ती किष्टों में बहुत असान तरीके से मिल सकता है बैंक्स को भी लोगों को enable करना चाहिए मदद करना चाहिए कि वो loan ले सकें digital economy और cashless economy को बढ़ावा देना चाहिए जब बैंकों में पढ़ा होगा पैसा देखो हमने जेब में भर लिया पैसा अब मेरे पास ये पैसा पढ़ा है मैं जेब में रख लूँ इसको अपनी pocket में रख लूँ इसे so it will not go into the banks और banks जिसको आगे loan में घुमा सकते थे वो नहीं loan में दे पाएंगे तो हम जब cash में withdraw करके अपने पास रख लेते हैं तो banks के लिए सही नहीं है हमें bank को में जमा कराना चाहिए पैसा जिसको वो आगे loan पे देंगे और money multiply होगा और money जब multiply होगा तो economy के हलत सुधरेगी और देश में consumption बढ़ेगा क्योंकि जो लोग अब तक loan नहीं ले पा रहे थे उनके लिए भी पैसा available होगा उन्हें loan में पैसा देने के लिए तो इसलिए जब आप financial inclusion को बढ़ावा देते हो गाउं गाउं जाके लोगों के bank account खुलवाते हो ना बताते हो कि उनके पास loan लेने की सुविदा भी है तब जाकर जब economy में ऐसे सुधार होते हैं financial inclusion आता है banking penetration सुधरता है तब जाकर economic condition economic situation becomes easy it becomes better और इससे economic condition सुधरती है ये बात ध्यान रखेगा especially जब RBI बैंकों को loan बहुत cheap तरीके से बहुत असान तरीके से बहुत easy तरीके से अपनी expansionary monetary policy के तहत देता है ताकि economy में recession या deflation ना है चीजों के दाम न कम हो मतब अगर मैं आपको बताओ 1950s 60s में हमारा money multiplier बहुत कम होता था क्यों क्योंकि उस time पे जादतर private bank होते थे जिनको गरीबों को loan मिले ना मिले कुछ खास फरक पड़ता ही नहीं था बात समझ आ रही है पर 1969 और 1984 में 14 1969 के अंदर 14 bank और 1980 के अंदर 1980 में छे bank को nationalize किया राष्ट्य करण किया इंद्रा गांधी जी के द्वारा private bank को को सरकारी बनाया बोला जाओ गाओ गाओ जाके loan बाटो तुम नहीं दे रहे हो पैसा इसलिए देश की economy ग्रोनी हो पारी है तो हम 3x कर पाए आज हम 5-6x money multiplier पर इंडिया में बैठे हैं 5-6 गुना money multiplier अभी फिलाल इंडिया के अंदर है 5-6 गुना एस पर the various economist as per different economist आपको देखने मिलेगा एस पर various economist ये 5-6% के आसपास इंडिया में आज के टाइम पर फिलाल आपको देखने मिलेगा एक सवाल बनेगा कि सर कोवेड लॉकडाउन के दौरान क्या रहा देखो हमारे देश में demonetization के टाइम से ही जहां पर लोगों ने पैसा अपने घरों से निकाल निकाल के बैंक में जमार कराना शुरू किया डिजिटल एकॉनमी के बढ़ने से थोड़ा increase आया था money multiplier में बट कोवेड लॉकडाउन और देश में recession की वज़े से money multiplier जादा बढ़ नहीं पाया जादा grow नहीं कर पाया जादा तरक्की नहीं कर पाया अब ऐसे तो कई सारे factors हैं जिसकी वज़ेसे हमारे देश में money multiplier सुधरा नहीं उसका एक सबसे बड़ा reason यही है कि कोरोना काल के दोरान लोग तो बैंकों से पैसा निकाल ले रहे थे कि आगे जीने मरने का पता नहीं है बैंकों में पैसा रखके क्या करेंगे मतलब investment sentiment बहुत पूर हो गया था क्या बोला मैंने investment sentiment हमारे देश का बहुत पूर था लोगों ने पैसा निकाला अपने खर्चे करें अरे नौकरी चली गई लोगों की खाने के लिए पैसा नहीं था तो क्या बैंकों में जो पढ़ा हुआ पैसा था वो withdraw करके इस्तमाल करने लगे हमारे देश में जब एक बारी demonetization आये था 2016 में तो money multiplied grow करने लगा था पर covid के दौरान वापस down चला गया था reason simple है लोगों ने पैसा withdraw करना शुरू किया क्यों withdraw करना शुरू किया जीने मरने का जिन्दगी का कोई भरोसा नहीं बैंकों में पैसा रखके करेंगे किया निकालो और घर्चा करो अपनी खाने पीने की दरोते पूरी करो अपने survival के लिए इस्तमाल करो लोगों की नौकरियां जा रही थी unemployment mass level पे increase हो गया था पट फिर जाके money multiplier stable हो चुका है 5 to 6 के आसपा stable हो चुका है मैं 5 to 6 इसले बोल रहो हूँ because it fluctuates कभी 5.1 है कभी 5.2 है इस range में ही रहेगा आगे भी आप अगर साल एक साल बात देखोगे तो आपको इसी range में ध्यान देखने मिलेगा कि ध्यान रखोगे इसी range में मिलेगा आपको money multiplier तो money multiplier इसी लिए इंडिया में change होता रहता है, fluctuate होता रहता है COVID का एक बड़ा impact पड़ा था money multiplier के ओपर की एक limit तक आया और उसके बाद अचानक से steep decline देखने मिले है, गिरावट देखने मिली ठीक है, clear है बात माफ की जगा just one second sorry for that only a human इंसान हूँ आगे चले, तो इस तरीके से money multiplier के माध्यम से हमारे देश में money creation होता है, पैसा create किया जाता है, कुछ पैसा RBI के पास होता है, Central Bank के पास होता है, अब मेरे पीछे इस diagram में देख सकते हैं, some money is with the RBI, वो पैसा provide करता है हमारे देश में commercial bank को, उन पैसे से और पैसा create किया जाता है, जब आगे पैसा loan में दिया जाता है, अब देखो आप कहोगे सर, पैसे से कैसे पैसा बनता है आगे पैसा loan में दिया है, ठीक है ना, मान लो एक business है जिसको पैसा loan में मिला, 5 करोड रुपे का, उस business ने उस पांच करोड से और जादा फैक्टरीज खोली इंडस्टरीज खोली लोगों को जॉब मिली जॉब बढ़ी लोगों को जॉब मिली है उनकी सैलरी कहा जाएगी उनके बैंक अकाउन में जाएगी ठीक है ना पैसा क्रियेट हुआ बिलकुल हुआ चलो जी दूसी तरह फैक् बैंक के पास पड़ा और बढ़ते जारे हैं मतब जैसी ऐसे पैसा आगे लोन में घूम रहा है बैंकों के पास टिपास बढ़ते जारे हो रही है तब उस पैसे को भी आगे लोन में घुमा देगा ये मैं एक एक इक्जामपल से समझाता है 2 लाग गरूपे महिने की किश्ट आ रही है इंस्टॉलमेंट आ ठीक है न तो बैंक को यह पैसा रेगुलर्ली मिल रहा है पहली चीज यहां पर money create हो रहा है इंटरेस्ट के साथ मिल रहा है यह money create हो रहा है अब उस पाँच करोड से बिजनिस खोला, फैक्टरी खोली है, लोगों को जॉब दी, लोगों के बैंक अकाउंट में पैसा जा रहा है, तो ये पैसा क्रियेट हो रहा है, जैसे मान लीज़ें, इम्पलॉईज हैं, इम्पलॉईज को, पचास लाग रुपे महीने की सैलरीस जाती है, तो ये पैसा बै इसी से मनी मल्टिप्लाइर हो रहा है, तो बैंकों के द्वारा हमारे देश में मनी मल्टिप्लाइर किया जाता है, ये बात सबको क्लियर होई होगी, ये बताता है कैसे, बैंकों में जो पैसा आप डिपॉजिट करते हैं, वो हमारे देश के अंदर मनी सप्लाइ को बूस्ट करता है, जो मैंने बात बताई थी वही लिखा हुआ है, मतब सेम थी, मनी सप्लाइ मतब सर्कूलेशन ओफ मनी, मनी मल्टिप्लाइर को फाइंड करने का एक और मेथड है, स्टॉक ओफ मनी टूदी स्टॉक ओफ हाई पावर्ड मनी, एम अपॉन एच, आपने अगर मेरी प्रीवियस क्लास करी है, आपको ये टेबल याद होगी, एम वन, एम टू, एम थ्री, एम फॉर, प्रीवियस क्लास कितनों नहीं करी, अउनसली बताना, मनी वाली, जहां पर मनी आगरिगेट्स पढ़ाए थे, तुमने नहीं करी है, तो अब देख लेना, प्रीवियस ये, इससे पहले प्लेलिस्ट में आपको विडियो मिल देगी, प्लेलिस्ट कहां मिलेगा, स्टेडी आईक्यू का जो मेरा टेलिग्राम ग्रूप है, उस पे आजाओगे, ये टेलिग्राम ग्रूप जो मैं दिखा रहा हूँ, यहाँ पे तुम्हें प्लेलिस्ट मिल जाएगी, ठीक है न, वसु कटारा स्टेडी आईक्यू इस टेलिग्राम ग्रूप पे मिल जाएगी, तो उस क्लास में मैंने बताया था, M1, M2, M3, M4 क्या है? अगर बैंक लोन देते रहेंगे घरों को, हाउसोल्ड को, बिजनेसे को, तो मनी मल्टिप्लायर M3 अपॉन M0 हो जाएगा, M3 अपॉन M0 हो जाएगा, और जब मैं M0 आपको बता रहा था, तो मैंने एक चीज़ बताई थी, जिसको मेरे को लगता है, सबको याद होनी चाहिए, M0 के बारे में, कहां गई वो स्लाइड, एक सेकंड बस, या, यह रही, मैंने बताया था, M0 होता है जी, हाई पावर्ड मनी, क्या बताया था मैंने, M0 होता है, हाई पावर्ड मनी, और M3 जो है आपका, उसमें सबसे ज़्यादा क्वान्टिटी आफ मनी आता है, तो उसे स्टॉक आफ मनी कहते है, M3 को, M3 को स्टॉक आफ मनी कहते है, और M0 को स्टॉक आफ हाई पावर्ड मनी कहते है, stock मतलब पैसा, कितना पैसा market में stock घूम रहा है M3 upon M0 करोगे, money multiplier का एक और formula आ गया ये exam में पूछा डा सकता है अब आप M3 क्या है, M0 क्या है, मुझसे आज ये सवाल पूछोगे तो मैं इसका ये ही जवाब दूँगा कि previous class में कराया गया है ये previous class में कराया गया है ये बात ध्यान लखेगा, बच्चा पूछा है sir, money multiplier कितना रहना चाहिए जितना उतना अच्छा है, आप 20 कर लो, 25 कर लो, 100 कर लो पर इतना हो नहीं पाता न, practically, यहाँ पर 5 होने में बड़ी मुश्किल हो गई है 5 ही नहीं हो पाता, 5 तो 6 परसेंट is very difficult to manage the more the merrier बाकि high powered money M0 ये formula मैं बता रहूँ, money multiplier का M3 upon M0 या इसको stock of money upon stock of high powered money कहेंगे अब ये M3 M0 क्या है, कल की class प्लीज देख ले न वहाँ पर इतनी शांदार इतनी प्यारी table आपके बना के दिखाई थी मैंने और आप नहीं देखोगे तो फिर वह वेस्ट हो जाएगी अब आगे चलने से पहले 2024 और 2025 की दो बच्चे तयारी कर रहे हैं आप में से कितने लोग हैं जो 2024 या 2025 की preparation कर रहे हैं लिख के बताईएगा, comment box बताईएगा, आप से मैं request करता हूँ आप सब के लिए pure English, pure Hindi और bilingual इन तीन batches का study IQ ने प्रावधान बनाया है ये तीन batches available हैं जिसमें आप admission लेकर आप अपनी UPC की preparation कर सकते हों pure English batch के अंदर pure English में पढ़ाए जाता है as it is said pure Hindi batch में शुद्धिन्दी में पढ़ाए जाता है, हमारे faculty शुद्धिन्दी में पढ़ाते है और pure bilingual format में, जैसे मैं भी आपको पढ़ारू, मैं ही पढ़ाऊंगा bilingual format में, यहाँ classes हो रही हैं पर test series पर prelims की test series, mains की test series ज़रूरी है, मतलब for all practical purpose हमें बहुत ज्यादा practice करनी होती है, study IQ app में या website में जब भी आप UPSC live पे जाओगे और आपने जाके evening batch August का जो शाम 6 बजे है उस पे click किया, तो आपको course की fees 45,000 दिख रही है, इतना आपको देना नहीं है आपको इसमें एक ही coupon code apply करना है, अगर आप मुझसे पढ़ना चाते हैं, मेरी guidance लेना चाते हैं और बाकी subjects भी cover करना चाते हैं, जिसमें मैं आपका guide, आपका mentor, आपका सार्थी बनूँगा, आपको पूरी तरह मदद करूँगा तो तीस महीने की validity वाला, धाई साल की validity वाला हमारा एक course है, वसु लाइव admission discount code यूज करके आपको ये 29,999 का मिलेगा अब इस course के अंदर आपको live classes मिलेंगी, उनके recordings मिलेंगी, prelims की test series, main answer writing practice program, daily answer writing practice program जहां पर जो भी पढ़ाया जा रहा है, उसकी daily आपको practice करवाई जाएगी test series मिलेगी, सब कुछ complete कराया जाएगा test series के माध्यम से, revise कराने के माध्यम से, answer writing के माध्यम से I think this is one of the best, best, best program for UPSC preparation, जहां पर आप वसू live admission discount code use करेंगे, तो आपको books भी मिलेंगी, सारे subject की books आपके घर पे, आपके address पर हम डिलिवर करा देंगे, 15 plus books, 15 से जादा, हम आपको residential program दे रहे हैं, मतलब यह नहीं कि class दे के छोड़ दिया, coaching दे के छोड़ दिया, और तुम अ दिल्ली NCR में हमारे रहने खाने का खर्चा हम उठाएंगे, हमारे खर्चे पर आप आओगे, पढ़ोगे हमारे पास रहकर, और exam clear करोगे, how does that sound, this is for your benefit, आपको hostel मिल जाएगा, रहने खाने की सुविदा मिल जाएगी, discipline में 10 से 12 घंटे की पढ़ाई करनी होती है, fast internet चाही ह होता है, library चाही होती है, वो सब हम दे रहे हैं, आपको तो बस पढ़ना है, और कुछ नहीं करना है, you just have to study, study and study, books भी दे दी, सब कुछ दे दिया, live classes करा दी, offline class करा दी, मैं खुद आपको पढ़ाऊंगा बिठा के, I will be guiding what is important for mains, and you will be able to score well, यह बसु live admission discount code करोगे, use, तभी आपके लिए अपनी केबल होगा, और मेरी guidance आपके लिए हमेशा अनलॉक होगे, मैं आपको टेलिग्राम ग्रूप पे add करूँगा, WhatsApp ग्रूप पे है, टेलिग्राम ग्रूप पे, जिस पे आपको मैं consistently आपके doubts answer करके, आपके सवाल लेकर, आपको जवाब देता रहोगा, त अब money supply economy में होती रहती है, पैसा घूम रहा है, किस चीज़ पर depend करता है, currency deposit ratio पर बहुत ज़्यादा depend करता है, कि कितना पैसा economy में एक time पर circulate होगा, इतनी बात समझ लो, कि तुम या तो पैसा अपने जेब में cash में रखोगे, या घर में तिजोरी में cash में रखोगे, या त इधर और situation, या तो ये, या तो वो, इन दोनों में ऐसे एट चीज़ी करोगे, ऐसा नहीं है कि cash में भी पड़ा है, बाद में पूछ लेना, प्रिंस, आप मुझे टेलिग्राम करके पूछ लेना, अभी आप प्लीज सुनिए मेरी बात, ठीक है ना, मुद्दे की बात सुनिए, cash deposit ratio क्या कहता है, cash deposit ratio में, या तो आप कैसा cash में जमा करा रहे हो, या तो bank में deposit है, cash deposit ratio वो ratio है, which money is in the hands of people, लोह के हाथ में जो currency के form में घूम रहा है पैसा, divided by the money which they have in the bank accounts, मतलब मेरे पास 5 लाग रुपे का cash पढ़ा है, मान लीजे, और मेरे पास 20 लाग रुपे मेरे bank account में पढ़े है, तो ये हो गया currency deposit ratio, कितना पैसा currency में पढ़ा है, और कितना पैसा bank deposit में पढ़ा है, इसे कहते है currency deposit ratio, ये कितना आएगा, 1 by 4 आ जाएगा, मतलब 25% आ जाएगा, देखो, बहुत जादा currency deposit ratio होना भी अच्छा नहीं है, और बहुत कम currency deposit ratio होना भी अच्छा नहीं है, इसे बहुतम बुद्ध कहते थे ना मध्यमार्ग, वही गौतम बुद्ध की teaching हम यहाँ पे implement कर रहे हैं कि मध्यमार्ग होना चाहिए, लोगों का सीजनल पैटन होता है, सीजनल पैटन का बतातो हो मतलब क्या होता है, कि लोग जैसे दिवाली हो जैसा समय होता है, ईद, क्रिसमस जैसा समय होता है उस ताइम पे, जाधा पैसा अपने हाथ में रखते हैं, क्याश कर्द में रखते हैं, क्योंकि उन्हें खर्चा करना होता है, बच्चों के कपड़े खरीदना, खुद के लिए समान खरीदना, घर के लिए चुहार पर ची ने मिले 10 लाग रुपे cash में है और 20 लाग रुपे bank account में पढ़े हैं ठीक है ना अगर ये आपका इससे भी आगे बढ़ेगा 15 लाग cash हो जाएगा और 5 लाग bank deposit में पढ़ा होगा तो it is a negative situation ये अच्छी situation नहीं है ये अच्छी situation नहीं है क्योंकि आपको cashless बनना है डिजिटलाइजेशन की तरफ जाना है आपको currency रखते हो आप अपने पास उसका एक खर्चा होता है RBI को इसको note को छापने में कुछ पैसा उठाना पड़ा इसको safe रखने में कुछ पैसा उठाना पड़ा होता है ना bank के ATM में जब बड़े-बड़े chest of money जाते हैं तो कितने guards स साथ में होते हैं बंदूक वाले guards होते हैं security का भी पैसा होता है जी इसलिए हमें cashless बनना है digitalize करना है printing cost of money को reduce करना है वो पैसा save होगा देश का और money handling के जो cost होती है वो बचेगा पैसे को जो इस्तमाल करने की cost है currency deposit ratio हमें नाहीं बहुत जादा नाहीं बहुत कम देखने मिल नॉर्मली एक behavior होता है इंसान का की कुछ season होते हैं जब यह fluctuate कर जाता है जब यह change हो जाता है जब लोग cash आत में जादा रखते हैं और खर्चा जादा करते हैं ऐसा ही टर्म है reserve deposit ratio आपको मैंने monetary policy की class में बताया था CRR SLR क्या है जिसने अभी तक वो lecture नहीं देखा है दरख और session को इस session को प्लीज लाइक भी कर दीजेगो और साले sessions को प्लीज लाइक किया कीजे तो दाट इस सदीच कें इंप्रूव राइट reserve deposit ratio का मतलब है कि जो बैंकों के पास पैसा reserve में रखा है बैंक आप जमा कराते हो बैंक में पैसा मैं भी जमा कराता हूँ हम जैसे करोड़ों लोग जमा कराते हैं क्या वो सारा पैसा loan में देदे नहीं उन्हें कुछ पैसा reserve में रखना चाहिए ताकि हम एकल जाके दरूवत पड़े तो हम withdraw कर सके हैं अब मान लीजिए वो 20% पैसा जो हम जमा कराने वो reserve में रख रहे हैं और बाकी पैसा बैंकों के दौरा loan में घुमा दिया जा रहा है reserve deposit ratio देख रहा है कि कितना पैसा reserve में रखा गया है जैसे मान लेते हैं 5 लाग करोड reserve में पड़ा है divided by कितना पैसा हमने deposit करा था बैंकों में जैसे हमने तो किया था 100 लाग करोड हमने 100 लाग करोड deposit किया था पर 5 लाग करोड अभी reserve में पड़ा है It is that proportion of total deposit which the banks are keeping in the form of reserve बस यही formula आपका reserve deposit ratio में देखा जाता है कि कितना पैसा reserve में रखा है वो आ गया X मतलब numerator और Y जो denominator है कि कितना total deposit बैंकों में जमा किया था, कितना पैसा बैंकों में जमा किया था कितना पैसा बैंकों ने जमा किया था ठीक है न RDR है, यह healthy level पर होना चाहिए ऐसा नहीं है कि reserve बिलकुल ना के बराबर है reserve क्यों रखे जाते है, reserve इसलिए रखे जाते है कि आने वाले time में आने वाले समय में जब भी आपको जरूरत पढ़े जब भी आप इस्तमाल करना चाहें तो आप उन पैसों का यूज़ करके जो पैसा reserve में पढ़ा है अपने bank की अलग-अलग financial problems को solve कर सके, इसलिए पैसा reserve में रखा जाता है जैसे आपकी bike में, petrol ये डीजल reserve में पढ़ा रहता है, simple reason है यहाँ पर, आपको यह देखने मिलेगा, simple reason very simple reason कि यहाँ पर पैसा reserve में उसी वर्य से रखा जाता है कि जब भी जरूवत पड़े, जब भी खर्चना चाहो आप, तब आपके पास या जब भी ग्रहाकों को उनका पैसा वापस करना पड़े तो आपके पास कुछ पैसा हमेशा आपके हाथ में हो, ठीक है यह बात याद रखेगा आगे चलने से पहले, क्रिप्टो करंसी पर चलने से पहले मैं आपको एक NM पढ़ाना चाहता हूँ NM का मतलब है, Near Money Aggregates आपने कल मेरे साथ M1, M2, M3, M4 पढ़ा था बड़े इंट्रेस्स से सुना था ठीक है न, अब RBI ने एक नई मेथडोलजी बनाने की बात करी है RBI ने वर्किंग ग्रूप बनाए था जिसका नाम था Money Supply, Analytics and Methodology of Compilation RBI का Working Group on Money Supply से कहते है Analytics and Method of Compilation ये एक ग्रूप बना था, इसका नाम रट लेना है 1998 में YV Reddy जी के अंतरदत ये बनाए गया था कि हमारे Current Monetary Aggregates में कोई Change आना चाहिए कि नहीं आना चाहिए तब जाकर ये Concept बनाए गया था Prelims में सवाल बन सकता है कि Near Money Aggregates C.R.A.R.A.J.N. Committee Working Group की Recommendation पर बनाए गया था, नहीं YV Reddy की Committee की Recommendation पर बनाए गया था Question बन सकता है कि Recently RBI ने Near Money Aggregates Introduce करें, Recently नहीं ये काफी साल पहले ही Introduce कर दिये गये थे 1998 के अंदर, इस Report के अंदर इस Working Group ने सज़स्ट किये थे ऐसे UPSC आपको ट्रिक करता है सोचिए, इस प्रकार आप ट्रिक हो जाओगे इस प्रकार आपका आप ट्रिक हो जाओगे और आप काओगे, अरे ये क्या है, ये तो मैं आंसर करी नहीं पा रहा हूँ इसलिए ट्रिक ना हो, इसके लिए मैं अभी से बता रहा हूँ कि Near Money Aggregates बनाए गया है तीन है, NM1 NM2, NM3 जो हमारी एकॉनमी में जो पैसा सर्कुलेट हो रहा है, उसे अलग-अलग तरीकों से बाट के देख रहे हैं, यहाँ पर प्योर रट्टाफिकेशन है, पर इतना असान है कि आप याद रख लोगे पहले हम बात कर रहे है, NM1 की, Near Money Aggregate 1 की जो पैसा, करंसी हमारे जैसे लोगों के पास घूम रही है सबसे पहले इसमें यह आता है दूसरा आता है, Demand Deposit with Bank, Demand Deposit सबको याद है कासा, Previous Class नहीं करीना, कर लेना है Current Account, Saving Account, यह बताया था उसके बाद यह वीडियो भी देख सकते हैं Third, Other Deposit with RBI, आपको याद है पिशली क्लास में मैंने बताये थे, What are the Other Deposit with RBI, यह हो गया NM1 NM1 का मतलब है कि वो लोन जो की RBI के पास पढ़े हुए वो पैसा जो की बाकी बैंकों के पास पढ़ा हुए Current Account, Saving Account जैसे Accounts के अंदर जिनको Non Interest Bearing Monetary Liability भी कहते हैं यह रटना पड़ेगा इसमें कुछ ज़्यादा समझने का नहीं है अगला है NM2 Near Money Aggregate 2 उसमें Near Money Aggregate 1 तो आता ही आता है वो चीज़ है CU प्लस DD प्लस OD तो कवर है उसमें कुछ और जुड़ गया उसमें जुड़ गये हमारी FD और RD जो की Short Term Nature की है एक साल से 365 दिन से कम समय की भी हो सकती है Short Term Time Deposit जो particular Time Period के लिए होते हैं मतलब एक साल से कम समय के तो मैं अगर सीधे शब्दों में बोलू Simple शब्दों में बोलू NM2 का मतलब है NM1 प्लस Short Term Nature की Time Deposits जो की एक साल है उससे कम की Maturity रखती है NM2 में क्या आता है NM2 में वो Currency Deposits तो आते ही आते हैं Savings Current Account तो आते ही आते हैं Other Deposits तो आते ही आते हैं Short Term Deposits भी आते हैं बस इतना याद रखना है कुछ रटने का नहीं है एक Table भी बना दूँगा तो आर्चानी से और रख पाऊगे Next है आपका NM3 NM3 है Near Money Aggregate No.3 जहाँ पे Near Money Aggregate No.2 यह जो आपने पीछे देखा था NM1 प्लस ST उसमें Long Term Deposit भी आड़ कर देते हो और Call or Term Funding भी आड़ कर देते हो अब Call or Term Funding क्या है Call Money, Term Money का मतलब है कि बैंकों के पास Financial Institutions के पास जो पैसा पड़ा है जो उन्होंने Short Term Purpose के लिए लिया है दूसरे Financial Institutions से कि एक बैंक कह रहा है कि यार मेरे पास पैसा नहीं है दूसरे बैंक से पैसा ले लिया तो वो भी यहाँ पे आएगा अब इसको एक Table Form में कर लेते हैं से पड़े होते हैं बाकी बैंकों के या तो Other Deposits Held With The RBI Demand Deposit Held With RBI Other Deposit Held With RBI यह आपका N1 था N1 में NM1 में आपने Short Term की Time Deposits आड़ कर दिये Short Term के Time Deposit एक साल से कम वाले है अब NM3 में NM2 तो था ही इसमें आपने Long Term के Time Deposit टैड कर दिये और इसमें एक और चीज़ है Call Money Call Money का मतलब है जिस जब आपको पैसी के जरूद पढ़ी है तब आप मांग रहे हो या Term Funding Call Money मतलब कुछ समय के लिए आपने पैसा उधार पे लिया है Term Money मतलब कुछ Time Period Fixed Time Period के लिए आपने पैसा उधार लिया है एक बैंक को जो दूसरे बैंक से पैसा उधार लेना पड़ा तो यह आपके Near Money Aggregates जो नए aggregates suggest किये थे Working Group RBI का YV Ready G के अंदर का जो बनाए गया था उसका यह format था याद करने का बस याद करने और खतम इससे जादा इस पे सवाल आने की उमीद कम है यह बात ध्यान लखेगा इससे जादा इस पे सवाल आने के chances कम है यह बात याद रखेगा सुनो सबसे पहले Cryptocurrency एक तरीके की Digital Currency है जो आप Note जो आप currency नॉर्मली इस्तमाल कर रहे हो उसी को हम Digital Form में Convert करते हैं मतलब यह जो आपके इस Note है यह RBI ने शू किया इस पर Reserve Bank of India लिखा है मतलब भारत सरकार की backing है अगर ऐसी ही currency हम digitally use कर हैं payments बहुत असानी से कर सकते हैं transfer कर सकते हैं बट किसी भी देश के Central Bank Reserve Bank के द्वारा Control में ना हो वो currency जिसमें Cryptocurrency Central Bank इस पर किसी का वश नहीं किसी का control नहीं होता दूसरी बात इसे खरीदते क्यों हैं लोग लोग इसे खरीदते हैं Cryptocurrencies का इस्तमाल करते हैं क्यों पहली बात तो लोग bullish है bullish का मतलब दो concept होते हैं stock market या finance के concept में एक होता है bull एक होता है beer bull का मतलब है जब क्या होता है bull किसी को टक्कर मारता है sand किसी को टक्कर मारता है सीन से अपने मार के हवा में उठा देता है तो कोई भी चीदा अगर उपर जाती है तो उसे कहते हैं bullish कि मुझे लग रहा है कि कर टमाटर के दाम बढ़ेंगे तो टमाटर के लिए में bullish हो दाम कम होंगे तो मतलब bearish भालू जब भी attack करते हैं तो ऐसे जबटा मार के नीचे गिरा देता है तो इसलिए इसको bearish कहा जाता है तेजड़िया मंदड़िया भी कहते हैं इसको हिंदी में तो जब लोग सोचते हैं इसी currency की value बहुत बढ़ेगी क्यों क्योंकि limited amount के अंदर एक crypto currency बनाई गई है software एक algorithm के मदद से software के मदद से games बनाई जाते हैं software के मदद से अलग-अलग tools बनाई जाते हैं तो currency भी तो बनाई जा सकती हैं और इस currency को crypto currency क्यों कहते हैं क्योंकि इसमें crypto graphy technology का इस्तमाल किया जाता है transactions के record को safe बनाई रखने के लिए क्या किया जाता है इसमें crypto graphy का इस्तमाल किया जाता है जो कि एक technology है इसलिए इसको crypto currency कहते हैं crypto graphy का मतब एक ऐसी technology जो किसी भी information को safe रखने की कोशिश करे misuse से public में फैलने से बचाने की कोशिश करे मतलब crypto currencies की information कौन लोग यूज कर सकते हैं cryptocurrency की information वो यूज कर सकते हैं जिनके पास उससे related की है मतलब मैं आपको पैसा भेज रहा हूं तो मैं उसकी information मेरे पास कितना bank में account में balance पढ़ा है और आप उसका इस्तमाल कर सकते हो जो receive कर रहे हैं पैसा तो normal पैसे की तरह ही होता है बस एक software पर बनाया गया है cryptographic technology के तुरू बनाया गया है जो की आपको safety provide करता है एक तरीके की digital currency है और एक alternate system है payment का एक alternate system है जो cryptographic algorithms या methods के हिसाब से बनाया गया है और properly encrypted है हम दोनों के बीच में अगर कोई पैसे का लेंदेन हो रहा है तो और third person कोई नहीं देख सकता इसको virtual currency भी कहते हैं इसको digital currency भी कहते हैं और ये दुनिया भर में popular होता जा रहा है online payment करने के लिए online offline payment करने के लिए coin, ethereum, अलग-अलग currencies का एक आपका wallet होता है wallet मतलब एक storage base जिसमें पैसा stored है जैसे आपके आसे गुल्लक है बस वही डिडिटल गुल्लक मान लो तो cryptographic से protect, cryptographic technology से protected है encryption हो रखा है, proper algorithm बनाया हुआ, software बनाया हुआ जिससे कोई और आपकी information पास नहीं कर सकता, leak नहीं कर सकता तो properly यह medium of exchange के तोर पे इस्तमाल करने का मौका मिलेगा, अब एक बात बताईए यह 500 का रोट है, यह आपके लिए valuable है of course हम सब के लिए valuable होगा क्योंकि इसके उपर एक value RBI के दोरा, Reserve Bank of India के दोरा guarantee की गई है कि कहीं भी जाओगे, कहीं भी दिखाओगे 500 रुपे की वर्थ आपको मिलेगी ना की 200 की, ना की 100 की ना की 400 की, पूरे 500 की जितना इस note पर लिखा है उतनी वर्थ आपको मिल जाएगी इसलिए क्योंकि इसको एक backing मिली हुई है इसलिए आप इसका इस्तमाल करते है क्रिप्टो करंसी भी कुछ इस प्रकार है किसी सरकार की backing नहीं है बट क्या बोला गया है कि जैसे जैसे इस करंसी की demand बढ़ेगी market में जैसे जैसे लोग सोचेंगे कि यार नॉर्मल डिजिटल पेमेंट करने से अच्छा है कि इस डिजिटल पेमेंट को करो safe है, secure है, transaction कर सकते है और किसी सरकार का इस पर कबजा नहीं है, control नहीं है, कोई central authority नहीं है, तो कोई आपको force नहीं कर रहा इस currency को use करने के लिए आप अपनी इच्छा से कर रहे हो decentralized है, banking system से बाहर है जहां पर आपको transaction fees बहुत कम देनी पड़ रही है जहां पर आपको देखने मिलेगा easy है, convenient है, payment करना it is a cheaper alternative सस्ता है normal payment transfer करने के मुकाबले, और modern cryptocurrencies का इस्तमाल किया राता है अगर मैं आपको कुछ पैसा transfer कर रहा हूँ, मेरा सारा record government of India के पास है तुमारा सारा record government of India के पास है income tax department के पास है ministry of finance के पास है, banks के पास है but cryptocurrencies में level of anonymity होती है और लोग जो चाहते हैं कि उनकी जानकारी share ना हो सरकारों तक, वो चाहते हैं लेकिन cryptocurrencies का इस्तमाल करें, अपने wallet से पैसा निकाल कर आपको दे दे अब आप कहोगे सर यह इतना safe और इतना secure कैसे है, उसका reason यह है कि यहाँ पर एक wallet से पैसा, दूसरे wallet में अगर transfer हो रहा है तो जिनके पास public key और private key नहीं है, private key is the key encryption bit to decode the amount of money and the message which you send आप WhatsApp पर कुछ भेजते हैं अपने दोस्तों को वाल लिखा होता है न कि यहाँ पर end to end encryption है, यहाँ पर भेजने वाला sender और receiver जो प्राप्त करने वाला है, उनके इलावा कोई और third person इसकी जानकारी नहीं ले पाएगा, इसी तरीके से cryptocurrencies के अंदर भी कोई third person इनकी जानकारी नहीं ले पाता है fund transfer, minimal processing fees के साथ, पूरे safety के साथ होते हैं, अब आप कहोगे सर इसका फायदा क्या है, अगर कल जाकर मेंज में एक सवाल का जवाब लिखना हो कि फायदे क्या है, तो फायदा है आपको return काफी अच्छा मिल जाता है कुछ ऐसे लोग हैं, जिन्होंने 1000 रुपे के cryptocurrency खरीदी थी और आज वो 12-12 लाख रुपे तक की हो गई है, जी हाँ मैं मजाक नहीं कर रहा हूँ, 12-15-20 लाख रुपे तक की cryptocurrency हो यह जो खरीदी थी उन्होंने, यहाँ पर peer-to-peer network को follow किया जा रहा है, peer-to-peer network का मतलब है, person-to-person, यहाँ पर कोई banking system नहीं है, यहाँ पर कोई बिचॉलिया, कोई intermediary नहीं है, यहाँ पर आप सीधा दूसरी party को transfer कर दे हो इसमें आपका time बचता है it is very time effective, इसमें आपका समय बहुत ज़्यादा बचता है it is very time effective, समय बचता है payment process immediately हो जाती है, तो it can save substantial time आपका बहुत समय बचा सकते हैं sender का और receiver का इन पूरी तरह internet के माध्यम से हो रहा है ठीक है ना, transaction fees minimum है payment instantaneously तुरंत हो जाती है cost effective है banks हो गए, credit card companies हो गई payment gateway हो गई, razor page SF payment gateway हो गया, credit card companies हो गई, banks हो गई, वो कुछ percentage commission charge करते हैं मतब लगबग 2-3% पैसा charge करते हैं, अब दुनिया में हजारों trillion, हजारों billion dollars का transaction होता है, जिसक से इन payment gateways को पैसा कमाने का मौका मिलता है जो अपना platform अपने tools प्रोवाइड गर रहे है but thanks to bitcoin वो पैसा भी बच जाता है जिसकी वरे से hundreds of billions of dollars are being saved इसलिए लोग bitcoin की तरफ move कर रहे है, यहाँ पर diversification का मौका मिलता है, मान लीजे अमेरिका के अंदर, कल जाके कोई economic crisis आ जाती है, तो उनका जो dollar है, अगर आप dollar में payment hold जरके रखते हो पैसा hold जरके रखते हो, उनका जो dollar है वो बहुत कमजोर हो जाएगा आपकी currency की value fluctuate होती रहती है, इसलिए आपको और तरफ, और जगों में invest करने का मौका मिलता है, और आप cryptocurrencies में भी invest कर सकते हो cryptocurrencies की supply limited है, जैसे bitcoin हो गया bitcoin कुछ ऐसे 21 लाग का कुछ amount है, crypto आप पस यह याद रखना कि एक limited supply है इस से ज़्यादा supply दुनिया में हो नहीं सकती है, cryptocurrency की digital virtual asset की है, virtual currency की हमने एक amount fix कर दिया अब जो चीज limited quantity में होती है, क्या उसके दाम और और a period of time बढ़ते हैं के नहीं बढ़ते हैं, अरे best example है petrol डीजल का, petrol और डीजल limited quantity में इस दुनिया में बिल्कुल, क्या उसके दाम बढ़ रहे हैं, जैसे जैसे उनकी supply कम हो रही है, जैसे जैसे उनका production कम हो रहा है, जैसे जैसे कम तेल बच रहा है जमीन में, बिल्कुल rate बढ़ते जा रहे हैं, कुछ साल पहले 20 रूपीज पर लीटर, 40 रूपीज पर लीटर होता था, अज 100 रूपीज पर लीटर आ गया petrol का price, तो मतलब जैसे जैसे किसी चीज की quantity कम होती जाती है, उसके price बढ़ते जाते है bitcoin के साथ भी यही concept है, अब जैसे कुछ bitcoin का amount हमने fix कर दिया है, जैसे 21 लाख bitcoin का amount हमने इतने bitcoin होंगे दुनिया में fix कर दिया, अब क्या हो रहा है कि एक bitcoin की value, मान लीजे पहले अगर 5 लाख होती थी, आज वो बढ़कर 50 लाख हो गई, क्यों? क्योंकि quantity उतनी ही है लोग demand जादा कर रहे है, और उसके लिए जादा दाम देने तयार है, जादा पैसा पे करने तयार है, इसलिए उसके price बढ़ते जा रहे है इसलिए आपको देखने मिलेगा bitcoin की demand बढ़ती जा रही है और उनके prices भी बढ़ते जा रहे है इसलिए लोग अपना पैसा लगाते इसमें ताकि उनको भी थोड़ा मुनाफ़ा मिल सके बट problem क्या होती है जो crypto currencies की market है वो चलती है अफवाहों पर अगर अफवा फैल गई, कि Elon Musk एक crypto currency बहुत जादा खरीद रहे है ऐसा हो चुका है Elon Musk ने dodge coin नाम की cryptocurrency है, doggy coin भी कहते हैं कुछ लोग इसे, इसके ऊपर अपनी एक backing provide करी थी, और dodge coin के prices रात और रात आसमान छू गए फिर उसके कुछ समय के बाद जब Elon Musk ने कहा कि अरे मैंने थोड़ी ना कहा था तो मैं खरीदने के लिए और खुद बेचने लगे जो उनके पास set of currency थी या जब उन्होंने अनाउंस किया कि उनकी company dodge coin का इस्तमाल नहीं करेगी पहले कहदिया करेंगे इस्तमाल फिर कहा दिया नहीं करेंगे लोगों का sentiment खराब हुआ लोगों ने कहा रहे दुनिया का सबसे अमीर आदमी जब इसे खरीदना नहीं चाहता तो हम क्यूं रिस्क लें हम क्यूं खरीद के रखें इस वज़े से आम जनता ने पबलिक ने इसका इस्तमाल करना बंद कर दिया और आम जनता ने इसको छोड़ना बेचना शुरू किया और जितने पर खरीदा था मान लीजे दे परचेस डिट एट वन लैक रुपीज और बेचना पड़ रहा है उसके वन टेंथ प्राइस पर दस हजार पर बलकि कुछ-कुछ लोगों ने तो एक-एक हजार तक पर बेचा है और इतना लॉस सफर किया है सो चो 90% लॉस 99% लॉस इसलिए क्रिप्टो करन्सी एक स्टेबल सिस्टम नहीं है ट्रेडिंग सिस्टम चल रहा है खरीदी और विकरी हो रही है अरे करन्सी होती है ताकि आप ट्रांजाक्ट कर सको ना कि ट्रेड कर सको इसलिए इसको एक डिजिटल वर्चुल एसेट कहा जाता है कि जैसे एक संपत्ती के रेट बढ़ते रहते हैं आपकी जमीन है कुछ साल पहले पांट लाग की होते थी आप पचास लाग की हो गई है जैसे उसकी रेट बढ़ते रहते हैं उसको आप बेच सकते हो आपकी प्रॉपर्टी है वो अब वही डिजिटल अगर आपके पास पैसा हो उसे आपका डिजिटल एसेट कह सकते हो जो आप वर्चुली इस्तमाल कर सकते हो तो इसको डिजिटल वर्चुल एसेट कहते है अब जो क्रिप्टो करंसीज है ये करंसी एक टेकनोलजी पर चलती है जिस पर UPSC सवाल पूछता है वो है जी ब्लॉक चेन टेकनोलजी क्रिप्टो करंसीज डिजिटल करंसीज जो है वो ब्लॉक चेन टेकनोलजी के माध्यम पर बनाई गई थी 2009 में बिटकोईन बिटकोईन के फाउंडर कहते है सतोशी नाका मोटो नाम के एक आदमी है कौन है किसने नहीं देखा उन्हें कभी कोई जानता ही नहीं है वो एक्चली है कौन तो उन्होंने ब्लॉक चेन नाम की टेकनोलजी का इस्तमाल किया ब्लॉक चेन एक decentralized distributed ledger है कि देखिए बड़ी-बड़ी कंपनिया है वीजा, मास्टर कार्ड बड़ी-बड़ी कंपनिया है Meta, Google, Microsoft वो अपने सर्वर में आपका सारा डेटा स्टोर करके रखते हैं अपने पास centralized तरीके से डेटा स्टोर किया रहता है उनके पास उनके location, उनके सर्वर में सारा डेटा स्टोर रहता है आपका private personal data क्या आप चाते है कि ऐसा डेटा उनके पास टोर रहे, या आप चाते है कि आपका डेटा ऐसी किसी एक company के पास टोर ना हो, बलकि टुकुडों में, हिस्सों में पूरे internet पर फैला हो in a decentralized way क्या option बहतर है, दूसरा option बहतर है न, टुकुडों में होगा आपको parts में देखने मिलेगा तो आपको समझ नहीं आएगा कि यह actually है क्या, इसी तरीके से internet पर जो भी data है, वो एक decentralized, distributed distributed मतलब बटा हुआ है अलग-अलग area में ledger, ledger मतलब अलग-अलग accounts अलग-अलग जहों पर बटा हुआ है कि जैसे मेरे device में आपका कुछ x data है, कुछ y data है कुछ a data है, कुछ b data है, कुछ c data कुछ d data है, अब आप एक individual element को देखोगे तो समझ नहीं पाऊगे, आप जब इन सब को जोडोगे और इनको unlock करोगे, की के माध्यम से क्रिप्टो ग्राफिक technology इस्तमाल हो रही है, एक आपने क्या कर दिया है, आपने इसे कई millions of टुकडों में बाट दिया, millions of parts में बाट दिया data को, अब उन millions of parts को जोडोगे, अब data के ऊपर एक ताला लगा है, जब तक है, जो receiver है, मतलब आपका पैसा जो virtually store हो रहा है, जो person पैसा send कर रहा है और जो person receive कर रहा है से उनको ही जानकारी होगी, decentralized ledger follow किया जाएगा, distributed ledger follow किया जाएगा, कई एक जगे नहीं, multiple जगे, multiple devices में data store किया जाएगा, and any transaction बलकि transactions का record, दो parties के के लावा, ऐसे store किया जाएगा, efficient तरीके से, जो main data है जिसको हम कहते है, hash pointer hash hash, मतब data को टुकड़ों में बाट देते हो, उसको आप hash कहते हो, hash pointer, which is the main part, ठीक है ना, आप इस photo में देखे, इसी screen पर photo बनी है, कि एक server पर data नहीं है, आपने कई सारे nodes, कई सारे टुकड़ों को देखा है, अचा cycle देखिए, आपने, cycle का एक पहिया होता है, पहिये के ओपर एक बीच में rim होता है, और कई सारे उस पर डंडिया लगी होती है, तिल्लिया लगी होती है एक center point उसका node है एक hub है, center point उसका हब है, और कई सारे nodes उसमें connected है, ऐसे ही, data जब store हो रहा है, तो अलग-अलग server पर store हो रहा है जहां पर अलग-अलग nodes, मतलब अलग-अलग network पर data store हो रहा है जब उन्हें combine करोगे और unlock करोगे, तब ही जाकर वो sense बनाएंगे, तो आपका authentic data state इस तरीके से save हो सकता है store हो सकता है, तो बस मुद्दे की बात है कि hash pointer का इस्तमाल किया जाता है, जो कि आपके data को कि समय किया गया है कैसी transaction है, सारी जानकारी अलग-अलग जगों पर store कर देता है जिसको छुपाया जा सकता है कोई इनसान इसे hack नहीं कर पाएगा और blockchain technology किस business पे चलती है, peer to peer network पर मतलब मैं तुम्हें कोई पैसा transfer कर रहा हूं तो मैं जानकारी मिलेगी दो लोगों के आगे वो जानकारी जाएगी नहीं लीक ही नहीं होगी, इसलिए verification बड़ा असान होगा, दो ही लोगों तो verify करना है, sender को और receiver को बेजने वाला ये व्यक्ति है, पराप्त करने वाला ये व्यक्ति है, data block को change नहीं किया रहा सकता, मैं जो data बटा हुआ है ना लग-लग टुकडों में उसको data block कह रहा हूँ data block को change या alter नहीं किया जा सकता पूरा या तो data change होगा parts उसके change नहीं हो सकते, इसी लिए तो अलग-अलग computers अलग-अलग servers में ये जानकारी बहुत safe तरीके से store हो पाती है ये बात ध्यान लखिएगा तो कोई भी transaction आपकी होती है एक virtual data block create होता है जिसे hash pointer भी कह सकते हो आप उसको आप अलग-अलग server अलग-अलग network पे store कर रहा हो, एक जगए store नहीं हो रहा बाद में उसे combine कर रहे हो, उसकी authenticity check कर सकते हो, इसी लिए blockchain technology का इस्तमाल की आजाता है अब ये तो कोई भी data store कर सकता है हमारा कोई भी information store की रहा तभी तो आपका data जो है वो अलग-अलग जगों पर store रहेगा तो safe रहेगा, banks चाते हैं, HDFC और iAccess Bank, ICICI Bank कि वो blockchain technology का use करें banking sector में, सरकार चाती है कि आपके मकान, आपकी जमीन की जो registry का data है, कि ये 2B का जमीन आपकी है, 4B का जमीन इनकी है, ये सारा data भी store हो रहे है, cryptocurrencies का data store हो पा रहा है, अलग-अलग data store हो पा रहे हैं, इस decentralized technology के माध्यम से, इसलिए बड़ी शांदार technology है, data किसी एक region, एक country एक जगह पर store नहीं हो रहा है, आपके Instagram के server western countries में है, आपके Google के server western country में है, आपका data बाहर store हो रहा है, आपके data localization तक को आपको अधिकार नहीं है data localization मतलब ये question मन सकता है, data localization क्या होता है, कि जो आपका data है वो locally India में store होना चाहिए, होना चाहिए के नहीं होना चाहिए, कहा हो रहा है इंडिया के बाहर इसलिए हम चाहते हैं कि हमारा data हमारे पास ही store और cryptocurrencies के माध्यम से वो हो रहा decentralized तरीके से, इंडिया में नहीं हो रहा पर कोई region specific थोड़ी नहीं अलग-अलग server में अलग-अलग network में जिनका कोई region नहीं है, कोई country नहीं है, कोई single entity नहीं है अलग-अलग entities में अलग-अलग जगों पर store हो रहा है, इसी लिए safe रह सकता है, इसी लिए decentralized cryptocurrencies को लेकर आया जा रहा है अच्छा तो बहुत लगा सुनके, कुछ कमियां भी तो होंगी, एक decentralized system जो blockchain technology के अधार पर बनाया गया है, जिसमें डिजिटली decentralized public ledger solution नहीं मिल रहा, देरा certain concern, सबसे पहली बात, मेरे पास 500 रुफेगा नोट है, government की दौरा backing इसको मिली है, ठीक है crypto currency इस पर कोई backing नहीं है consumer अगर crypto currency खरीते हैं आज खरीदा कल उसका rate टूट गया फिर क्या करोगे ये 500 का नोट आगे भी 500 कही रहेगा ये सरकार की guarantee है सरकार ने इसे legal tender currency बोला है, पिछली classes में हमने बात करिए कि जो RBA के दोरा issued currency होते है जो authorized currency होती है, उसे legal tender कहते हैं, हमें पहले भी हमने बात करी है, crypto currencies are not legal tender ये prelims में सवाल बन सकता है, दूसरी बात market volatility बहुत रहती है, कि जैसे मैं अगर आपको bitcoin का बताओ, bitcoin 20,000 30,000 डॉलर हुआ, उसके बाद फिर वो 2000 डॉलर हो गया, रात और रात, एक साल से भी कम समय में ऐसा हुआ, तो market बहुत उपर नीचे चाती रहती है speculative nature है, अटकल बाजी होती है जैसे cricket match के उपर सटा लगाते हो, कि ये team जीतेगी वो team जीत गई, तो आपको पैसा मिल जाता है ऐसी सटा ही है ये तरीके से, क्योंकि अटकल बाजी है crypto currencies की value तभी बढ़ेगी, जब crypto currencies में लोगों का विश्वास होगा crypto currencies में लोगों का विश्वास खरीदेंगे लोग, पर जब crypto currency लोग बेचेंगे, मान लो एक और covid pandemic आ गया मान लो आपने crypto currency में कुछ x amount of money लगा रखा था मान लो आप covid pandemic जैसी problem फिर आ गई, आप चाते हो, आपकी जेब में पैसा हो, ना कि crypto currency पढ़ा रहे तो आप तुरंत बेच के निकलोगे, मान लो economic crisis आ गई, अलग-अलग देशों के अंदर और उनके पास खाने के लिए पैसा नहीं है, तो जो crypto currency में पैसा पढ़ा है, वो बेच रहे हैं और जब वो crypto currency में पढ़ा हुआ पैसा बेच रहे हैं, तो उनके पास पैसा तो आ रहे है, but they are selling the cryptocurrency in the market और sell करने पर लोगों क्या लगता है, कोई चीज market में बिक रही है, और आप देख रहे हो कि यार यह तो बहुत ज़्यादा बेच रहे हैं लोग, तो क्या लगेगा, कि हो सकता है, safe नहीं है, reliable नहीं है, इसलिए यह लोग बेच बेच के निकल रहे हैं, ऐसा क्यूं हुआ जब इलाउन मस्क ने का कि मेरी कमपनी डॉज कोईन यूज नहीं करेगी, तो रातो रात डॉज कोईन के दाम तूट गए, क्यूंकि उन्होंने एक तरीके से यह कहा कि हम इन पर विश्वास नहीं करते, we don't trust, and why to trust, because government has given no backing for them, सरकार ने कोई भी backing नहीं दे रखी है, तो जब backing होगी ही नहीं, तो कहां से आप के लिए protected investment हो सकती है, क्यूं इसमें पैसा लगाओगे, why to be a risk, there is risk in such currency, that is why user loses the benefit of cryptocurrency, अच्छा, एक और बात समझो, मेरे बिटकॉइन wallet में पढ़ा है, एक million dollar, बहुत अच्छे से पढ़ा हुए पैसा, I forgot my private key, वो जो password था, वो जो access point था, मैं भूल गया, अरे, क्या करूँ, मेरे को याद ही नहीं आ रहा, एक इंसान ऐसे थे, जिन्होंने 1000, जब dollar का rate होता था, क्रिप्टो करंसी का, तब कुछ bitcoin खरीदे थे, फिर जब rate हुआ 20,000, 30,000 dollar, मतलब 20-30 गुना बढ़ गया, तब उन्होंने जाके कोशिश करी, उसी bitcoin को access करने के access नहीं कर पाए, उनके पास उनकी hard drive में data पढ़ा है, करोणों के करंसी का data पढ़ा है, पर क्योंकि उसका access नहीं है उनके पास, वो उसका फायदा ही नहीं ले सकते हैं, तो जहां नजर हटी, दुरघटना घटी, आपका data online digitally store है, अगर आप password आपके पास नहीं, बिकुस password cannot be reset, traditional digital banking accounts में तो password reset हो जाता है, यहां आपकी private की अगर गई तो पैसा भी गया, और करोणों का नुक्सान हुआ है, कई हजारो लोगों का, इस वज़े से, अज़ एक और बड़ी बात है, है तो यह सब internet पे, है तो यह एक software एक algorithm के मदद से बनाया गया कोई भी malware, malware मतलब malicious software आ गया, एक खराब software आ गया, आपका सारा data उड़ जाएगा, आपके लाखों करोडों रुपे पढ़े हैं, उसमें वो उड़ जाएगा फिर क्या करोगे, अच्छा है एक और बात है, money laundering और terrorism, जैसे बच्चे ने लिखा है, live class में बहुत अच्छा लगा आपके point को देखकर money laundering और terrorism को बढ़ावा दिया रा सकते हतियार खरीदने के लिए, drugs खरीदने के लिए और ये example है लोग drugs खरीद रहे थे cryptocurrency में payment करके, तो criminal activities में किया जाता है, इसका सरकार के पास कोई जानकारी होती नहीं है anonymity है, कोई आपकी आपकी बारे में कोई जानता ही नहीं है in comparison to other payment methods तो इस तरीके से money laundering, terrorism, drug trafficking guns trafficking में prostitution में इन चीजों में इसका इसका इस्तमाल हो रहा है, क्योंकि regulatory तो body ही नहीं ना कोई, आप regulatory body को bypass कर रहे हो, इंडिया में ये एक legal tender नहीं है मैं ये नहीं कहरा कि ये illegal है पर ये legal tender नहीं है, इसमें RBI की backing नहीं है, इसको आप currency के तोर पर use नहीं कर सकते हैं, आप इसे trading purpose के लिए use कर सकते हो, इसी लिए सरकार ने कहा कि तुम trading कर रहे हो ना सस्ते में खरीद कर low price में खरीद कर high price में बेच रहे हो, बेटा tax दो, जमीन सस्ते में खरीदते हो जादा में बेचते हो, tax देना पड़ता है share सस्ते में खरीदते हो, जादा में बेचते हो, tax देना पड़ता है तो जब आप tax दे रहे हो, crypto currencies पे जब tax लगएगा तो आपको इस पर भी जो सस्ते पर खरीदा और महेंगे पर बेचा जो profit कमाया उस पर भी tax देना पड़ेगा पचास रुपे सरकार के अकाउंट में जमा हो जाएंगे tax deducted at source एक तरीके से advanced tax के तौर पर जिससे सरकार कह रही है कि industry की growth को हम बढ़ावा दे पाएंगे और ऐसी virtual digital currency जब transfer हो रही है अच्छा transfer होने पर है मेरे पास मैंने 1000 रुपे की virtual digital currency खरीदी थी आज वो एक करूड की हो गई है तो मेरे को उस पर तब tax नहीं देना जब मेरे पास पैसा पड़ा हुँ है जब मैं बेचूंगा transfer करूंगा और जो मैं profit कमाऊंगा मुझे उस profit पर देना होगा tax 30% tax सीधा और जो profit मैंने कमाया उस पर 1% TDS भी कटेगा जैसे 5000 रुपे का profit कमाया तो 50 रुपे TDS काटके सरकार के account में डाल देंगे 4950 रुपीज मुझे मिल जाएंगे 50 रुपे सरकार को tax दे दिया जाएगा वो tax advance tax है देना तो आपको 30% ही है 1% आप advance में जैसे आपके income आई है तब ही जमा करा रहे हो और अगर आपके पास crypto currencies 50,000 से जादा की value की है well you will have to pay tax on it यह बात याद रखिएगा पहले taxable नहीं था सरकार ने का बहुत फाइदा ले रहे हो बहुत profit कमा रहे हो अब नहीं कमाने देंगे इसलिए कई कंपनिया इससे financial loss का भी सामना कर रहे हैं coin DCX और कलग-लग companies होती थी market में आज उनका अप हाल देख रहे हैं क्या हो गया है financial stability को बनाए रखने के लिए बहुत जरूरी था अच्छा एक और बात समदो cryptocurrencies create कैसे होते हैं कोई भी आप मेंसे जो computer science background का है उसको पता है कोई भी अगर आप software create करना चाते हो तो आपको coding करनी पड़ती है data लिखना पड़ता है है यहाँ पर automatic tools बन गए है जिनके माध्यम से आप coding कर सकते हो मतलब वो computer software आपके लिए coding करेगा time लगता है उसमें coding करके प गमीन के अंदर कोईला है सोना है आप उसे खोद खोद के माइन करके निकाल रहे हो यहाँ पर खोद के नहीं code के code लिखकर आप निकाल रहे हो इसके लिए बहुत powerful devices चाहिए होते हैं तो लोग playstation playstation का नाम सुना है gaming console होते है normal computer के CPU और GPU उतने fast नहीं होते playstation जिसमें video games खेलते हैं उनके CPU बहुत fast होते हैं तो लोग playstation का heavy CPU का इस्तमाल करते हैं अपने घरों में अपनी crypto mines के अंदर यह crypto currency को mining करने के लिए software वो code लिखता रहता है लिखता रहता है कोशिश मैंने भी करी है कई बारी मैं मजाग नहीं करूँगा सच ने बोलूँगा I tried it some 8 years back जहाँ पर मैंने अपने laptop से कोशिश करी थी पर पूरे हफ़ते भर crypto mining करके भी कुछ 100-500 रुपिया ही मैंने कमाये था रहे इतना तो मैंने बिजली का bill दे दिया होगा क्योंकि internet चल रहा था पूरे time पर क्योंकि laptop पूरे time on था CPU computer का पूरे time on था लोगों को लगता ह चोटे level पर कर लेंगे तो पैसा कमाने गे नहीं बड़े बड़े लेवल पर बड़ी बड़ी फैक्ट्रिया हजारों एकड़ की फैक्ट्रिया है आइस लैंड के अंदर ग्रीन लैंड के अंदर पता है वहां क्यों है वहां पर होती है पहले से बहुत ज्यादा ठंड तो आ माइनिंग से बहुत ज्यादा पावर मतलब अगर आप देखेंगे 2018 के अंदर आधी स्विजलेंड की बिजली जितनी इस्तमाल करता है उतनी इस्तमाल क्रिप्टो माइनिंग में बिटकोइन माइनिंग में हो रही है इसी लिए बच्चे इसके कई सारे चैलेंज्ज है एक बहुत बढ़ा चैलेंज्ज है कि इस वीस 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 से आपको देखने मिलेगा इटेज़ बरी पावर इंटेंसिव थिंग अच्छा क्रॉस बॉर्डर ट्रांजेक्शन हो रही है इंडिया से बाहर इंडिया से पाकिस्तान पाकिस्तान से इंडिया इंडिया से दोबई कुछ कररन्सी प्राप्त कर रहuju हूं मेरे पाकिस्तान से आ रही है एक मिलियन डॉलर की मारीजिए तो इंडिया की इकॉनवी में एक मिलियन डॉलर का सरकुलेशन बढ़ गया जैसे जैसे वनी का सरकुलेशन बढ़ता है और लोग ऋसपर टेक्स नहीं देते जैसे बलाक कर से मैंने कमाया है illegal इस एक सेप्प करती नहीं और मैंने अपने पास रख लिया ये लगो मेरी पांट में भी गया तो मैं अपने पास इसको रख लिया है गवर्मेंट को नहीं है इन्हींawan कर रहा है कि इसको सेंड करके है, genuine currency है, तो मैंने इस बिना सरकार को tax दिये, पैसा कमाया और उसका आगे इस्तमाल किया, यही 500 का नोट कोई और व्यक्ति कमाता, उसे उस पर 100 रुपे टैक्स दिना पड़ता तो उसके हाथ में सिर्फ 400 होता, मिर पास 500 है, मिर पास 100 रुपे एक्स्ट्रा है, तो यह 100 रुपे एक्स्ट्रा जब आप मल्टिप्लाई करते हो एकॉनमी में, जो ब्लैक नहीं दिया जा रहा है टाइम पर, आपके पास वो पैसा है, जो इल्लीगली मनी सर्कुलेशन में घूम रहा है, जो की नहीं घूमना चाहिए, इसलिए कुछ साल पहले की बात है, जिनके पास बहुत कैश होता जारा कि बड़ी बड़ी गाड़ियां खरीद लेते थे, फॉ आप उन्हें ब्लैक में दे दोगे, तो इस तरीके से आपको बड़े नेगेटिव देखने मिलते है क्रिप्टो करन्सी के, किस से हमारी एकॉनमिक सप्लाई, मनी सप्लाई में इंपक्ट आता है, ठीक है और क्रिप्टो करन्सी तो कितनी सारी कंपनिया बना लो, एक डॉज कर देता है, अन्रेगुलेटेड है, अन्बैक्ट है, प्रॉपर सिस्टम नहीं है, कोई डिसरप्शन क्रियेट कर सकता है, इसलिए क्रिप्टो करन्सी आर नॉट टू बी ट्रस्टेड, सीधी सी बात है, 2018 में आर बिया इने एक सर्कुलर इशू किया था, आर बिया प्रिव कोट ने अनकॉंस्टिटूशल बोल कर, सुप्रिव कोट ने कहा कि देखो इसका ट्रेडिंग जो इनसान करना चाता है, खरीदेगा, जो बेचना चाता है, बेचेगा, बट अगर आर बिया इसको लीगल टेंडर नहीं मानता, तो आर बिया अप्रूवल नहीं देगा, आर अर बिया ने कहा, सर, हम बैकलिंग देना भी नहीं चाते है, हम अपनी खुद डिजिटल करनसी लेकर आएंगे, और भारत सरकार ने एक बिल, 2021 में पेश किया, क्रिप्टो करनसी और रेगुलेशन ऑफ ओफिशल डिजिटल करनसी बिल, क्रिप्टो करनसी लिख देता हूँ कि रेगुलेट करेंगे, और बिया ने कहा, सर, यह बिटकोईन, बिटकोईन को रेगुलेट मत करो, हम अपना खुद का एक एक रूपी, डिजिटल करनसी बनाएंगे, हालाकि वो क्रिप्टो करनसी नहीं है, डिजिटल करनसी है, जिसमें क्रिप्टो ग्राफिक रूपी का बतातो, मैं मतलब आपको आने वाली क्लास में भी बताऊंगा, अभी शॉर्ट में सुन लो, आने वाली लेक्चर्स में इसके बारे में बात करेंगे, इरूपी एक ऐसी डिजिटल करनसी है, जिसके माध्यम से आप जो पेपर फॉर्म में करनसी करते थे इस्तमा कि RBI ये नोट छापता था आपके लिए, और RBI ने इसे पेपर फॉर्म में छापा है, अब इसी करनसी को वो डिजिटली छाप सकता है, वो हमारे मनी सप्लाई सिस्टम का पार्ट माना जाएगा, पर ऐसा नहीं होगा कि जैसे पेपर फॉर्म में करनसी होती थी, फिर उसे डिजिटली स्टोर करते थे, क्या होता था, यह अगर मैं आपको 500 रुपे दू, आप मेरे पेटियम अकाउंट में 500 रुपे ट्रांसफर कर दो, तो यह 500 रुपे देकर आपने मुझे पेपर करनसी मैंने आपको दी, आपने मुझे तब जाके पैसा ट्रांसफर किया, है ना नॉर्मल ही ऐसा होता है, उसके लिए यह तो इशू करना पड़ा ना, यह तो इशू करना ही पड़ा, कॉस्ट है इसको इशू करने की, आर भी यह कहा रहा है आप डिजिटल इशू करेंगे, एप्लिकेशन के माधियम से इशू करेंगे, जो कि एक डिजिटल करनसी एक 10 रुपे का नोट चाहिए होता है, तीन नोट चाहिए होते हैं ना, अलग अलग थ्री करनसी जार रिक्वाइड, तब यह आप 530 रुपे पूरे पेबैक कर सकते हो, अब यहाँ पर इई रूपी के माधियम से वो डिजिटल वाउचर के माधियम से पेबैक कर सकते हो, अब आप कहोगे सरी यह तो पेटीम और गूगल पे जैसा ही हुआ नहीं हुआ बेटा वो, गूगल पे पेटीम सिर्फ एक मनी एग्रिगेट टूल्स हैं, जो आपके बैंक अगाउन में पढ़ा हुआ पैसा आपको ट्रांसवर करने में मदद कर रहे हैं, वो वही पैसा ज से आप असानी से ट्रांसफर कर सकते हो, इस वेरी सिंपल है न वेरी इजी तिंग, इस एजी टू ट्रांसफर, तो आर्बियाई ने ए रूपी इनिशेटिव लास्ट यह शुरू किया है, ट्राइल बेसिस पर, पर यह 100% इंडिया में बहुत जल्दी लागू हो जाएगा, हम चारे हैं कि ऐसी डिडिटल करंसी लेकर हैं, जो आर्बियाई के द्वारा बैक्ड हो, हम आर्बियाई की क्रिप्टो करंसी भी बनाएंगे, पर उसके लिए कानून लाना होगा, जो सरकार जैसे ही लादेगी, उसके बाद आर्बियाई इसको क्रियेट कर सकता है, आर्ब करूं ठीक है न मेरा क्या भरोसा सरकार का तो अट-लीस भरोसा है न तो ये प्राइवेट क्रिप्टो करन्सी कैन ब्रेंड्रें होगा इंडीया के क्रिप्टो करन्सी के एरिया के अंदर शार्प माइन है वह दूसरे देशों में चले जाएंगे दूसरे देशों में जाके बिजिशनेस करेंगे अर्व कि 2018 के बैंनail डिक्लियरकर ने की बात करी लोग देश चोड़ के चलेके कि हमिशस से ज लाओ नहीं करोगी कि इसका करन्सी के टेक्नोलोजिक ट्रांस्वर्मेटिव टेक्नोलजी यह बात सच है इंडिया इससे पीछे नहीं रह सकता है इंडिया को इसको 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 पब्लिकली अलाओ करना होगा बठा एक अन्प्रोडक्टिव चीज ना बन जाए वरना हमारी करन्मी क्रियेट हो जाएगी जहाँ पर इल्लीगल तरीके से मनी लॉंटिंग के लिए टेरिरिजम के लिए गंज खरीदने के लिए इन चीज़ों के लिए इसको किया जाएगा जो की आनेक्सेप्टेबल है इसलिए इसको रेगुलेट करना चाहिए ट्रांस्पेरेंसी आन बंद हो गई आपका तो पैसा फस गया कंज्यूमर प्रोटेक्शन प्रोवाइड करना है ना मैं जागो ग्रहक जागो अजय क्रिप्टो करन्सी की exact definition क्या होनी चाहिए यह मेंद में पॉइंट लिखने काम आएगा फ्यूचर रीकोर्स क्या है कि एक लीगल और चाहिए पूरा पता होना चाहिए कैसे इसको वर्क अप करेंगे सेकिंड तभी है ट्रांस्पेरेंसी और तभी क्लारिटी आएगी सेकिंड लीगल फ्रेमवर्क के लावा हम चाहते हैं कि इस टेक्नोलजी को सरकार इस्तमाल करें और मिस्यूज ना हो इसका अच्छा इसके अलावा क्लारिटी आए डेफिनिशंपर जब एक बार डेफिनिशंपर होगी क्लारिटी आएगी तभी क्रिप्ट कर्णसी को प्रॉपली अप नाशनल और इंटरनाशनल लॉस के तरहाद रेगुलेट कर पाओगे अच्छा कोई क्रिप्टकरंसी खरीद रहा है या बेच है उसके strong KYC norms होने चाहिए KYC मतलब know your customer मालो मैंने खरीदा अगर crypto currency सरकार को पता चल जाए वरना क्या होगा money laundering कर सकते हैं लोग गलत तरीके से कमाए गए पैसे को black से white दिखाने की कोशिश कर सकते हैं और tax story कर सकते हैं tax लग जाए इसलिए strong KYC norm किसने कब खरीदा KYC मतलब know your customer bank आपसे form भरवाता है अपना याधार कार्ड पैन कारड अलग-अलग जानकारी दो वही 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 जानकारी this should be done so that cryptocurrencies can be properly regulated transparency आएगी न अच्छा independent audit हो उन company की जो cryptocurrencies बीचती है ताकि देख सके कि इनमें कुछ जालसाजी तो नहीं चल रही है इनको inspect करो इनके accounts की इनके records को properly जाचो consumer protection और investor protection को बढ़ावा दो कि एक रुपिया भी किसी व्यक्ति का बरबाद ना हो consumer protection और investor protection को बढ़ावा दो तब ही जाकर इंडिया के अंदर जो sharp mind है इस sector से जुड़े हो उनको हम अच्छे से इस्तमाल करेंगे entrepreneurial spirit को बढ़ावा देंगे entrepreneurial spirit से पूरा एक business का ecosystem बढ़ेगा job opportunity create होंगी क्योंकि देखो blockchain developer को नौकरी मिल सकती है designers को project managers को business analyst को जो marketing जो sales के अंदर लोग होते हैं उनको काम मिल सकता है मतब हम एक digital revolution की बिल्कुल pass खड़े है हम यहां खड़े और digital revolution यह आए बस उस तरफ जाना है हमें we have the potential we have the knowledge हमारे पास human capital है पढ़े लिखे लोग हैं उनके पास expertise है उस resource को इस्तमाल करें इस digital revolution को बढ़ावा देने के लिए ताकि proper regulation के साथ हम इंडिया के अंदर bitcoin crypto assets का इस्तमाल करें ब्लॉक्चेंग का इस्तमाल करें और मतब इंडियन्स जो है laws बाइपास करके आगे ना पड़े बलकि उस law के दाइरे में रहे के काम करें और fourth industrial revolution का जो एक हिस्सा है the cryptocurrency revolution उसको हम बढ़ावा दें ताकि decentralized तरीके से हमारा data store हो सके और safe भी रहे आशा गरता हूं आपको ए topic समझ आया होगा ठीक है जी पहली बात तो आप qualitative instruments के अंदर RBI के द्वारा कुछ efforts करते हुए देखते हो जिससे RBI request कर सके qualitative instruments में RBI request कर रहे है RBI advice दे रहा है सला दे रहा है RBI request कर रहे है RBI कह रहा है कि हमारे देश में या तो महंगाई बहुत जादा है या तो ऐसा time चल रहा है जहां पर recession के हालात है देश के अदर तो उससे लड़ने के लिए उससे जूजने के लिए qualitative tools नाम के कुछ tools यूज किये रहते हैं जहां पर RBI जानमूच कर पैसा कुछ sectors को देता है और कुछ sectors को नहीं देता RBI request करता है हाथ जोड़े खड़ा रहता है morally persuade करनी कोईश करता है कि बैंकों को ताकि bank कुछ काम जो नहीं कर रहे हैं मतलब जैसे आप पढ़ नहीं रहे हो आप अपनी जिम्मेदारी पूरी नहीं कर रहे हो मैं हाथ जोड़ के हाँ कि बेटा पढ़ ले प्लीज पढ़ लो एक्जाम क्लियर करना है तो मेहनत कर नहीं होगी प्लीज पढ़ लो यह क्या है request करना हो गया ना I am requesting to you that please work hard please study as it is your duty it is your responsibility मैं आपको आपके duty याद दिला रहो तो ऐसे RBI या अलग-अलग methods का instruments का use करता है क्य जैसे फॉर एक्जामपल कुछ sectors को उधार दिया जाएगा और कुछ sectors को उधार नहीं दिया जाएगा कुछ sectors के अंदर loan का supply होगा कुछ sectors में loan का supply नहीं होगा मतलब ऐसे areas हैं देश में ऐसे area's हैं जो की essential areas है जो देश की growth के लिए बहुत जरूरी है उनको specially loan दिया जाएगा यहां पर RBI खुद अपनी जेप से पैसा नहीं दे रहा, RBI कुछ rules, regulations में change कर ले रहा है, जिससे उधार लेने वालों को और उधार देने वालों को impact आता है, क्या कर रहा है RBI, यह question प्रिलिम से बन सकता है, कि directly intervene कर रहा है, RBI यहां पर आपके rates को, percentage rates को, interest rates को change नहीं कर रहा है RBI यहां पर आपसे दर्ख्वास करता है, advice करता है, request देता है, कि आप please इसको change कर दे, जिससे उधार देने वाला और उधार लेने वाला, दोनों पर impact आते हैं, जैसे पहला method देखते है, consumer credit regulation, कि कोई भी इंसान loan लेता है, higher purchase पर कोई चीज़ खरीता है, higher purchase मतलब lease पर लेना, lease पर लेना, कि 5 साल के lease पर दे दो, आपको हर महीने किष्ट देते रहेंगे, पैसा देते रहेंगे, जैसे एक machine खरीदी है, हर महीने उसकी किष्ट देते रहोगे, उसकी installment, EMI होती है, वो pay करते रहोगे, अब RBI कल को rules बना दे, कि EMI नहीं देंगे, या देंगे तो उन पालिया जी की तरह लोन लेकर उडंचू हो जाए, तो सिर्फ उन लोगों को लोन दिया जाए, जिनकी अच्छी credit worthiness है, जो की एक अच्छी credit worthiness रखते है, credit worthiness मतलब लोन दिया जा सकता है, उनकी हैसियत है, चुका सकेंगे, they have good salary, they earn a good amount of money, and money can be given to them, ऐसे लोगों को ही लोन दिया जाए, तो यह क्या आता है, यह आता है, पहली category में, regulation of consumer credit, example दो, home loan लेते time, RBI, एक limit लगा दे, minimum limit लगा दे, कि आप अगर home loan ले रहे हो, लेट से 1 करोड का home loan ले रहे हो, तो 15% आपको down payment अपनी जेब से देनी होगी, मतलब एक करोड के लोन में आपको 85 लाक तक का ल loan bank दे देगा, अगर 1 करोड की आप property लेना चाहते हो, उसके उपर loan लेना चाहते हो, 85 lakh bank loan दे देगा, पर 15 lakh रुपीज आपको self देने होगे, खुद से देने होगे, जो कि आपके down payment हो गए, यह consumer credit regulation का एक तरीका हो गया, down payment की condition बना दी, अच्छा RBI चाहता है कि देश में ज अब है लाग का तुम्हें loan दे देंगे और घर ले जाओ, ठीक है न तो जिनके पास 10 lakh रुपे हैं, 15 lakh नहीं है, वो भी घर ले सकते हैं, वाह, इससे RBI जानबूच के market के अंदर money supply को बढ़ा देगा, अपनी इच्छा से, क्या होगा, RBI money supply को बढ़ा देगा, एक बार फिर कि आप के पास पैसा है, ठीक है, नहीं है, तो आप के लिए हम down payment की condition कम करते हैं, इससे फाइदा क्या होगा, इससे economy money supply बढ़े की, क्योंकि लोग जादा loan ले पाएंगे, जादा पैसा economy में loan के तोर पे घूम पाएगा, और इससे आप देखेंगे, जो लोग loan नहीं ले पा 25 लाग, अब खुद 25 लाग लाओगे, तभी 75 लाग की बकाया amount पे loan मिलेगा, एक करोड का घर आपका होगा, हर इंसान तो ये ले नहीं पाएगा, लोग इससे दुखी हो जाएंगे, नाकुश हो जाएंगे, people will not be able to borrow, because the margin requirement is just too much for them, the down payment is just too much for them, जिससे economy में money supply कम होगी, जि ultimately, जब लोग avoid करेंगे, लोन ले ना, जो जे मैं पैसा भर-बर के market में उतरते हैं, और जिस विए से महंगाई बढ़ती है, वरना हर इंसान लोन ले ले, market में जाए, मेरे को घर खरीदना है, 10 लाग पड़े है, 90 लाग का bank ने लोन दे दिया है, तो इससे property के rate बढ़ने है, तो वो अपने घरों के, अपने मकाने के rates को, prices को बढ़ा देंगे, और एक बार बढ़ा दिया है ना price, महंगाई बढ़ने लगेगे, हर चीजों के दाम बढ़ने लगेगे, इस वजए से हम control करने की कोशिश करते हैं, that down payment एक balance amount में रहे, ना बहुत जादा, ना बहुत क अगर question मनता है, recession के हालाथ है, RBI चाता है, recession से लोग बाहर आएं, consumption नहीं कर रहे हैं, मंदी के हालाथ है, खर्चा नहीं हो रहा है, और लोग उसे खर्चा गरवाना है, तो RBI down payment कम कर देगा, down payment की condition reduce कर देगा, ताकि recession जैसी एक problematic situation से हम बाहर आ सकें, on the other hand, अगर बहुत ज़्यादा महंगाई है, inflation बहुत ज़्यादा है, तो उस टाइम पर RBI हमारे जो down payment की condition है, उसको बढ़ा सकता है, वहना लोग क्या कर रहे हैं, उधार ले ले रहे हैं, और अपनी ज़रुत जो चीज़ा हैं उनको चाहिए, वो खरीद ले रहे हैं, but what is happening, money supply in the economy is increasing, and उसकी से महंगाई भी बढ़ रही है, simple, I mean to say, do you need to use your brain now, it is a matter of logic, और सबको अब याद हो गया होगा, अच्छा, RBI installment की amount भी decide करने के लिए, rules, regulations, create कर सकता है, loan कितने समय का मिल सके, अच्छा, एक बात बताओ, आपको अगर 20 साल का loan दे, तो आप धीरे-धीरे, अलग-अलग किष्टों में चुका दोगे, अगर 30 years का loan दे तो तो definitely चुका दोगे, पर अगर मैं कल जाके, RBI कल जाके, बोल दे, कि 30 years का loan नहीं मिलेगा, 20 years का loan नहीं मिल गा, 10 का मिलेगा, चुकाना है तो चुका हो, people will not be able to borrow in that situation, reason, salary इतनी हाई नहीं है कि 10 साल में सारी किष्टा चुका दी जाए, 20 साल, 30 साल की महलत देते, तो थोड़ा-थोड़ा-थोड़ा-थोड़ा करके, हर साल आपका पैसा वापस कर दिया जाता, but now, as the condition is of 30 years, 20 years, then it is easy for us to pay you back, खुदी सोचो, आप लोन ले रहे हो, घर खरीता है, वो प्लोट पसंद आ गया, वहाँ पे आप अपना आशियाना बसा होगे, आपको बोल दिया रहे है, 5 साल में लोन चुकाना है, आपका होगे नहीं चुका सकता, 10 साल में चुकाना है, नहीं चुका सकता, जितना जादा समय आपको मिल जाएगा, उतनी कम EMI, it is evenly spread out within these years, and when you get more time, you are able to pay it more, as simple as that, आप असानी से पे कर पाओगे, किस्तों में बढ़िया तो, consumer credit regulation का आपको ये part देखने मिलेगा, ठीक है न, margin requirements भी इसे कह सकते हो, margin requirement भी consumer credit regulation में आता है, कि वो जो down payment की value थी, उसको अगर आप down payment ना कहकर, collateral कह दो, कि अपना कुछ आपको गिरवी रखना पड़ेगा, इसे कहते है, margin requirement, अब आप घर खरीद रहे हो, अपनी जेप से भी तो कुछ पैसा लगाऊगे है, सारा पैसा बैंक से लोन पे ले लोगे, इसी लिए RBI margin requirement लगता है, ताकि बहुत जादा money circulate ना हो, economy और बहुत कम भी ना हो, RBI अलग-अलग sectors के लिए margin requirement बनाता है, margin amount की आपको कितना पैसा देना है, और bank आपको कितना पैसा देगा, तो ये margin requirement के तहत आता है, margin मतलब percentage of the loan that is not financed by the bank, वो पैसा जो आपको देना है, ये condition change की जा सकती है, margin requirement बढ़ाया जा सक है, मानलो आपको खरीदने है, KTM की एक बाइक, एक लाख रुपे की आती है, और आपकी जेब में सिर्फ 5,000 रुपे पढ़े है, और RBA कहता है कि 25,000 रुपे अपनी जेब से लगाओ, और 75,000 का loan ले जाओ, आप तो नहीं खरीद पाओगे, हाँ, आपके लिए अगर reduce कर द आती है, as per the situation, and this is with respect to the consumer credit regulation, उससे जोड़ के देखो, तो ये होता है margin requirement, RBA को ये लगता है कि आप अपनी जेब से पैसा नहीं दे रहे हो, तो बाद में किस्ते भी कैसे चुका पाओगे, इसलिए आपको encourage करने के लिए कि आप अगर चाहिए loan तो अपनी जेब से भी कुछ पैसा लगाओ, इसके लिए provision बनाया जाता है, CDC बात है, कभी कबार RBA क्या कर देता है, उन sectors या उन चीजों की खरीदारी पर, जो इतने essential नहीं है, जो unneeded है, ठीक है न, उनके लिए margin requirement बहुत बढ़ा देता है, कि 50% bank loan देगा, 50% तुम अपनी जेब से पैसा लगाओगे, क चत हो, है न, तो यह situation के इसाब से change होता रहता है, next, RBI direct action ले सकता है, और directives issue कर सकता है, अब यह direct action का मतलब क्या है, अब आप पढ़ नहीं रहे हो, ठीक है न, तो मम्मी पापा आएंगे, कमरे में आप देख रहे हो, कि वो देख रहे हैं कि आप बैटके real हैं देख रहे हो या TikTok बना रहे हो, मम्मी पापा कहेंगे कि बेटा तुम निकले थे यह बोलकर कि हम सर UPSC की तैयारी करेंगे, पापा मम्मी UPSC की तैयारी करेंगे, और बैटके तुम real देख रहे हो, हैं, कच्चा बदाम, पक्का बदाम, पानी, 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 अंकल जी, पानी पिला, what is this फढ़ लो अंकल जी पढ़ लीजिए ये मत करिये प्लीज डों डू दू दीस तिंग्स अज इस गोई टूप यूपीशी परपरेशन मोमेंटम आप पता है यूट्यूब शॉट्स एक बहुत बड़ा ट्रैप है देखने बैठ होगे एक घंटा निकल जाएगा क्या होता है मेरे साथ तक होता है कितना टाइम निकल जाता है पता नहीं चलता है इस पथेटिक इस वेस्ट ऑफ टाइम नो नॉलेज इस गेंट और कोई टालेंट भी नहीं होता हो उसमें लोग गाने पर रिकॉर्ड दरके वीडियो डाल रहे हैं अश्लील चीज़ें आती हैं I'm not doing moral policing I I'm just telling you if you are a UPC aspirant you don't have time for these things पांच मिनट छे मिनट यूस कर लिया बस माइंड फ्रेश हो गया पढ़ने लगो वरना पढ़ा ही तो चौपट हो जाएगी पापा अम्मी आएंगे कमरे में और कहेंगे बेटा इधर आओ आओ जरा फोन दिखाओ फोन लिया जेव में रखा फिर वो अपने हाथ के दर्शन कराएंगे आशिरवाद ना देकर अपड़ देकर इसी लिए इसे कहेंगे कि पापामी इस डूइंग डारेक्ट अक्शन ले रहे हैं आप सुधर सकें अब आर बी आई भी कई बार डिरेक्टिव इशू करता है डारेक्शन देता है ओडर देता ह अब बैंक ना माने तो क्या करें पकाई बार बोल दिया कि मानो हमारी बात मानो जब डिरेक्टिव से कुछ ना हो डिरेक्टिव मतलब जैसे बोल सकता है अर विए कि आप ऐसे लोगों को जिनका सिविल स्कोर सिक्स फिफ्टी से कम है उनको लोन मत दो सिविल स्कोर का मतलब अब civil नाम की एक credit bureau है वो यह देखती है कि आप salary पेशा हो, salary पेशा हो तो time पर अपको loan देना चाहिए, नहीं देना चाहिए, वो इस बात पर आपको judge करते हैं, तो एक score होता है, 700 से उपर है, तो बहुत अच्छा है, 650 है, ठीक है, चलता है, 700 से उपर है, तो बहुत बहुत अ है, ऐसे directions पैदा कर सकता है, कि आप जाओ, loan लो, loan इसी condition पर आपको मिलेगा, इस civil score के basis पर आपको मिलेगा, तो इसी तरीके से जो rules regulation बनाए जा रहे है, so that your loan taking habit can be controlled, यह RBI के directives के तहता आता है, और जब नहीं मानोगे तो फिर RBI आप पर लेगा direct action, कि तुमने, हमने देखो खोशिश करी थी, तो मैं बात समझाने की नहीं माना, license cancel कर देगे, bank का license रद कर दिया जाएगा, yes bank का हाल देखो क्या है, RBI की बात नहीं मान रहे थे, yes bank AT1 bonds नाम के bonds लेकर आये थे, कलम इसके उपर पढ़ेंगे, कल का जो lecture है, वो पूरी series का सबसे important lecture होगा, जहां पर CR, AR, Basel, AT1, यह सब हम पढ़ेंगे, वादब, it's very important, very very important, please watch it, tomorrow's lecture, next lecture, which I mean to say, AT1, CR, AR, Basel, yes bank ने बात नहीं मानी, it flouted and floundered the rules which was set by RBI, it did not obey, बात नहीं मानी, RBI ने का अच्छा, देखते है, yes bank का control ले लिया अपने हातों में, yes bank के जो, the people who owned the bank, उनको हटा दिया अपनी position से, फिर RBI ने पूछा है, अभी मज़ा आया, yes bank ने कहा, सर बात मानेंगे आपकी, ऐसे bank का license भी रद कर सकते हैं, deal list कर सकते हैं, bank ही liquidate कर सकते हैं, बंद कर सकते हैं, कि सब बेचो, बाचो और खतम करो, ऐसा भी possible है, यह सब कैसे होता है possible, जब RBI की बात नहीं मानते banks, पहले RBI morally persuade करने की कोशिश करता है, please, हम आपसे request कर रहे है, RBI के governor letter लिख देंगे सारे banks को, जैसे RBI के governor ने repo rate घटा दिया, ठीक है न, उससे क्या होगा, loan भी, जो लोगों ने लिया हुए, वो सस्ता होना चाहिए, पर देखिए, bank मुनाफ़ाख होरी कर रहे है, loan का interest rate कम नहीं कर र है, जो ने करना चाहिए, RBI के governor पहले request करेंगे, please, कर दो, हम चाहते है, monetary policy, जनता तक transmit हो, monetary policy transmission हो, bank बात नहीं मानेंगे, तो उनका license भी रद किया रा सकता है, तो ऐसे पहले moral persuasion की कोशिश ही जाती है, और जब ना माले, तो direct action लिया जाता है, and question can be asked in your exam, moral persuasion होता किया, moral persuasion क मतलब है, जब RBI recommend करता है, commercial bank को, हमारे देश का central bank, कि do not give loans during this particular period, कि महंगाई बहुत ज़्यादा चल रही है, loan मत दो, या loan ज़्यादा दो, देश में recession चल गए, RBI pressure create करता है, banking system के उपर, कोई concrete step नहीं ले रहा, उनसे बात मनवाने के लिए, कोई concrete कदम नहीं उठा रहा, ब अब ये governor letter लिख रहे है, order लिकर आ रहे है, recommendation दे रहे है, memorandum आ रहे है, जो भी है, अब कुछ भी शब्द इस्तमाल करो, पर बात नहीं मानी जा रही है, जिसकी वज़े से moral persuasion अगर successful नहीं होता, then RBI takes direct action, और इस वज़े से आपका पूरा banking system stability maintained रखता है, because RBI is there as a guard, as a protector of the banking sector, आपको moral persuasion समझ आ गया, direct action समझ आ गया, credit rationing, ये हमारा एक और qualitative instrument है, credit rationing मतलब RBI बोल दे, कि steel sector को इस x amount से जादा loan नहीं मिलेगा, मान लीजे 50,000 करोड से जादा, एक साल में steel sector को loan नहीं देंगे, ठीक है, इसके इलावा, pharmaceutical sector को 1,00,000 करोड से जादा का loan नहीं देंगे, ह सब राशन कर दिया, जैसे घर में होता है न, कि इस महीने 25,000 रुपे से जादा नहीं खर्चेंगे, आपने एक राशन, एक budget create कर लिया, ऐसे ही RBI भी एक राशन create करता है, RBI भी एक budget create करता है, RBI भी एक condition create करता है, जिसकी वज़ए से आपको देखने मिलेगा, कि इस पूरी situation में, RBI manage कर पाता है, इंडिया के अंदर credit को, manage कर पाता है credit को, सीरिसी बात है, तो जिस तरीके से इंडिया के अंदर, आप balance करके चल पाते हो, credit को, और in very simple words, आपको देखने मिलेगा, कि credit rationing की पूरी activity की वज़ए से, balance बन पाता है, हमारी economy में, हमारे पूरे अर्च वस्त पाता है, and credit rationing is very helpful, अब monetary policy transmission के उपर हम last में बात करेंगा, उसके बाद आपको मैं, आज फारिक कर दूँगा, आजादी दे दूँगा, monetary policy transmission का मतलब है कि RBI interest rate change करता है, तो किसके लिए करता है, बढ़ाता है या घटाता है, और आजकल जो bank के loan के interest rate है, वो repo linked होते हैं, repo rate से जुड़े हुए होते हैं, repo rate बढ़ेगा, तो हमारे घर की EMI, हमारी गाड़ी की EMI बढ़ेगी, repo rate कम होगा, तो हमारी घर की EMI, हमारी कम होगी, simply whatever is happening, it is directly correlated, मालो repo rate कम हुआ, अब इससे क्या होगा, interest rate कम होगया, interest rate कम होगया, 10% था, 8% पर मिल रहा है, people who are waiting to take a loan, but could not afford it, जो खरीद नहीं सकते थे, loan नहीं ले सकते थे, अब वो भी loan लेने आ जाएंगे, तो consumption बढ़ेगा, खर्चा जाधा करेंगे, लोग consumption जा जाधा create करेंगे, तो growth जाधा होगी, जब growth जाधा होगी, economy के अंदर, monetary policy transmission जाधा favorable फायदेवन हो सकता है, आपको क्या समझ आएगा, इस पूरी process के माधियम से आपको ये समझ आया, कि इंडिया में monetary policy transmission को बहतर करने के लिए, हम अलग-अलग कदम उठाते हैं, जैसे कि interest rate क manage करना RBI उठाता है, ताकि economy के अंदर balance level पर money circulate होती रहे, money supply होती रहे, पैसा घूमता रहे, question मना prelims के अंदर, कि repo rate बढ़ा दिया, जिस से अमारे देश के अंदर consumption बढ़ जाएगी, true or false, गलत logic लगाओ न, repo rate बढ़ा दिया, bank का, loan का interest rate जाधा हो जाएगा, हर इंसान लोन कम होगी, investment कम होगी, investment कम होगी, businessman बिजनेस जाधा करनी पाएंगे, invest करनी पाएंगे, loan भी महेंगा मिलेगा, staff की salary तक नहीं दे पाएंगे, बेरोजगारी बढ़ेगी, factoryों में output भी कम create होगा, investment जाधा हो नहीं पारी और देश की growth भी कम होगी, तो logic लगाओ, directly correlated हैं ये करना, इसी लिए monetary policy transmission time पर होना बहुत जाधा जरूरी है, it is the speed at which central bank's policy rates are passed to the household and businesses depending upon the factor of economic growth, economic structure, जो भी आपके देश के हालत हैं, उसके basis पर अगर आप चाहते हैं, कि बैंकों से पैसा, जंता के हातों में पहुंचे या ना पहुंचे, वो monetary policy transmission के दाएरे में आप देखते हैं, simple सी बात है, वरना problem ये रहती है, incomplete monetary policy transmission इंडिया में 2015 के बाद से regularly हो रहा है, इसलिए RBI ने बार-बार request करी है, कि please complete monetary policy transmission करें, पहले repo rate घटा रहा था RBI, और RBI कह रहा था कि bank loan भी सस्ता हो जाएगा, SBI, PNB, अलग-अलग bank अपने rate of interest इंकम कर रहे थे, rate of interest कम करके ही नहीं रहे थे, RBI ने request करी, letter लिखा, article लिखेंगी, monetary policy transmission करो, हमारे public sector banks बात ही नहीं मान रहे थे, उनका भी एक logic था, कि कम interest rate पे loan देंगे, तो हम अपने recovery कहां से करेंगे, हला कि अगर, for example, RBI 4% पे loan देता है, और bank आगे 8% पे customer को loan दे रहे, 4% is the rate on which RBI is giving loan to bank, and 8% is the rate on which bank is giving loan to us, people like us, हम लोगों को मिल रहे है, यह दो बीच का 4% का difference से इसे spread कहेंगे, यह RBI का commission है, RBI चारा था कि, SBI जो भी कोई bank है, public sector bank है, उसका commission है, अब banks चारे थे, कि उनका commission तो आई रहे, थोड़ा बहुत interest rate के difference से भी कमान है, RBI ने का ऐसा नहीं हो सकता, देश के consumer जादा important है, हम इसलिए proper monetary policy transmission करो, अगर RBI कह रहा है कि rate बढ़ाओ तो बढ़ाओ, घटाओ तो घटाओ, ताकि लोगों को loan मिल सके time पर, कम से कम cost पर, इसलिए monetary policy transmission होना ज़रूरी है, आपके mains में question मन सकता है, reasons behind weak transmission of monetary policy, आप बताना कि banking system के हालत काफी खराब थे, 2015 के बाद से जब हमें पता चलना शुरू हुआ इंडिया के अंदर, कि non performing asset बहुत जादा है, ऐसे लोग जो loan लेकर बैठे पर वापस किष्टा चुका नहीं रहे है, जिसकी वर्यासे बैंकों के पास पहले से पैसा है नहीं, अब बैंक के पास खुद पैसा नहीं है, तो वो आगे load में कैसे देगा कि इसी को पैसा, तो health of the banking sector was one issue, second issue financial inclusion, अचा लोन दे भी देगा, तो शहर में बैठे हैं सिर्फ कुछ लोग, चुनिंदा लोग ही loan ले रहे हैं, अरे देश की जो जनता, two-third of Indian population lives in its village, गाओं में रहती है, इतनी बड़ी population, इतनी बड़ी proportion of Indian population lives in its village, जहां पर उनके पास documents नही प्रापरली, आधार कार्ट, पैंक कार्ड नहीं है, तो वो तो लोन का फाइदा ले भी नहीं पा रहे हैं, उनके पास documents नहीं है, कुछ चीज गिरवी रखने के लिए, इसलिए सरकार ने प्रदान मंत्री जन धन योजना शुरू करी, to promote financial inclusion, zero minimum requirement account खुलता है आपका bank में, मत बहुत सारे benefits जन्धन योजना के तैप दिये जाते हैं, ताकि financial inclusion सुधर सके, देश में 50 करोड के करीब लोग, financial inclusion के दाइरे में आ चुके हैं, thanks to the recommendation of जन्धन योजना, and the government, which has created जन्धन योजना, सीधी सी बात है, इसी लिए आपको देखने मिलेगा, कि financial inclusion in complete तौर पे होता ह नेक्स्ट है, competition from other financial saving instruments, लोग ना, लोन कब लेंगे बैंक से, जब बैंकों के पास, लोन देने के लिए पैसा होगा, लोग बैंकों में पैसा deposit ही नहीं कर रहे हैं, और कहां deposit कर रहे हैं, PPF के अंदर, public provident fund के अंदर, अच्छा आप बताओ, आप पैसे कितने salary पेशा हो, या आपके मम्मी पापा, इनकी salary आ रही है, उनका कुछ पैसा provident fund में invest होता है, कुछ पैसा वो PPF में invest करते हैं, वहाँ पे अच्छा rate of interest है, national saving certificate में invest कर सकते हो, risk भी बहुत कम है, सरकार की backing है, तो किसी bank में 2%, 4% पे पैसा क्यों डालोगे, जब यहाँ पे आपको 8% मिल जा रह या debentures में डाल दिया, यह सब करने की वज़े से आपको देखने मिलेगा, because competition is there, बैंकों में पैसा नहीं, अब पैसा नहीं होगा, वो आगे loan पे कैसे देंगे, simple logic, these are the reasons, इनको solve करने के लिए हमें काफी सारे solutions find out करने, तो basal norms, वो rules, regulations है, जो बैंकों के उपर लागू करने चाहिए, यह क्यों बनाए गए थे, actually दुनिया के अंदर banking sector के अंदर risk बढ़ते जा रहे थे, और उन risk बढ़ने की वरे से कई सारे banks fail होने की कगार पर आते जा रहे थे, यह basal norms इसलिए बनाए गए, यह rules, regulations इतलिए बनाए गए, ताकि international banking system के अंदर ऐसे rules, regulations बना दिये जा है, जो बैंकों के risk को कम से कम कर सके, minimize कर सके, manage कर सके risk को, इसके लिए committee बनाए गए थी, basal committee on banking supervision, इस committee का नाम था, BCBS, basal committee on banking supervision का गठन ही इसलिए किया, कि international banking system के अंदर हम reforms ला सके, बदलाव ला सके, दुनिया भर के बैंकों के अंदर बदलाव ला सके, अब एक group बनाया, BCBS, इसमें दुनिया भर के central bank शामिर थे, इंडिया का जैसे RBI है, जैसे US का federal reserve है, दुनिया भर के central bank, इसके अंतरगत शामिर थे, central bank को का काम था, कि एक ऐसा mechanism मनाना, एक ऐसी प्रक्रिया बनाना, जिससे safety बढ़े, इस लिए इस basal committee on banking supervision को बनाया गया था, जो RBI भी इसका एक member है, 1974 के अंदर इसको बनाया गया था, आज RBI भी इसका member है, originally G10 countries, G10 countries, group of 10 countries ही इसका part थे, पर आज 27-28 representatives, अलग-अलग दुनिया के अलग-अलग देशों से इसका member है, जिसमें इंडिया भी इसका member है, ये बात याद रखनी है, अच्छा, इन्हों ने हर कुछ सालों के अंदर एक agreement, एक accord, एक समझोता पेश किया, जिनने basal accord कहा गया, पहला basal accord, basal 1, ये शुरू किया गया, इसको बनाया गया, in the year 1988, जिसका main काम था दुनिया के अंदर, credit risk कम करें, मतब बैंक ऐसे लोगों को लोन दे देते हैं, जो की हैसियत नहीं रखते हैं, जिनकी वो condition नहीं है, situation नहीं है, कि वो पैसा वापस कर सके, क्रेडिट वर्दीनेस कम है, उनकी क्रेडिट वर्दीनेस कम होने की वज़े से, वो पैसा जो उधार पे लिये हैं, वो वापस नहीं कर पाएंगे, आप ऐसे risky areas में लोन ना दे, उसके लिए कुछ rules regulations बनाये गए 1988 में बना पहला basal 1, basal accord, मतब क्या होता था, ये committee बैठती थी, meeting करती थी, और meeting करके, ये अलग-अलग rules regulations बनाती थी, ये इसका main objective था, इसी लिए इसकी बार-बार meeting हुई, तीन बार इसकी meeting हुई है, अभी recent जो हुआ है, वो है basal 3, RBI ने कुछ समय के लिए basal 3 norms को इंडिय हमें, defer भी कर दिया है, आगे के लिए postpone भी कर दिया है, अब basal 3 norms के तहित, second basal, जो आया है हमारा basal 2, 1988 में basal 1, 1988 के बाद, 2004 में basal 2 आया, 2004 के अंदर, 2004 के अंदर, और basal 3 आया, बहुत recent है, बिलकुल अभी कुछ समय पहले की बात है, basal 3 launch किया गया, 2008 की financial crisis के बाद, और जो अब latest version होगा, basal 4, वो अभी भी develop हो रहा है, and it is expected to come in future with further refinements, ये कुछ समय के बाद आ जाएगा, UPSC civil service exam में ये 1, 2, 3, 4, ये तीनों जो अभी आ चुकी हो, और जो चौती आने वाली है, इन committees की recommendation बहुत जादा important है, ताकि दुनिया भर के अंदर global stability बन सके, question बनेगा, basal committee on banking supervision, ये बनाया गया था, दुनिया के अलग-अलग central bank governors को लेकर, in the year 1945, गलत, 1974 में बनाया गया था, question बन सकता है, कि basal committee on banking supervision को बनाया था, G20 group of countries ने, या European union ने, गलत, G10 group of countries ने, जो दस देशों का समू होता था, जिसको G10 कहते हैं, उन्होंने 1974 में इसको बनाया था, 27 से 28 देश, इसका आज part है, membership बड़ी है, इसकी last time 2009 में, और फिर 2014 में members की संक्या बढ़ाई गई थी, और जादा members अब इसमें शामिल हो चुके हैं, इसमें meeting होती है, committee की regular basis पर, तीन बार हो चुकी है, चौती बार होने की तयारी चल रही है, जहाँ पर banking supervisory matters के ओपर, बैंकों के ओपर supervisory jurisdiction मनाने के लिए, इनकी regular meeting होती है, जहाँ पर bank जो पैसा दें, सोच समझ के दें, कुछ rules regulations को follow करते हुए दें, इसको सोच के होती है, इस पर question मन सकता है, अच्छा, बेसल एक जगे है Switzerland में, बेसल को ही क्यों चुना, और कोई जगे क्यों नहीं, बेसल को इसलिए चुना, स्विजलेंड के अंदर, यहाँ पर B.I.S. का headquarter है, B.I.S. एक international bank है, जैसे हमारे देश का central bank है, R.B.I. ऐसे ही अलग-अलग देशों के central bank का head, Bureau of international settlement के तौर पे देखने मिलेगा, और इस पर question prelims में बन सकता है, Bank for international settlements या Bureau of international settlements है, वो एक international bank है, जो 1930 में बनाये गया था, दुनिया के 60 अलग-अलग देशों को जोड़कर, 1930 में इसको बनाये गया था, इंडिया भी इसका part है, इन countries का basically काम यह था, कि इसमें एक representative body थी, सारे देशों के central bank मिलकर, global level पर, monetary और financial stability में cooperation कर सके, मतलब एकता में शक्ती है, साथ मिलकर, international level पर cooperate करके, आपस में banking sector को और safe बना सके, यह आपका main objective आपको देखने मिलेगा, 1930 में Bank for international settlement या Bureau of international settlement बनाने का था, आज के time पर दुनिया के साथ देश, 95% वर्ल्ड की GDP इन साथ देशों में आती है, 95% वर्ल्ड की percentage of the world's GDP comes within the 60 countries, which are member of BIS, which was created in the year 1930, मैं बार-बार इसे बोल रहा हूँ, question बन सकता है इसका exam में, objective क्या था, to serve central banks in ensuring monetary and financial stability, दुनिया बर के अंदर stability बनी रहे financial terms में, इसके लिए इसे बनाया गया था, और इसी BIS के दौरा, जो BASEL के अंदर इनका headquarter है, उसी के दौरा, BASEL committee on banking supervision बनाने में सहयोग दिया, G10 countries के साथ मिलकर 1974 में, तो 1930 मैं BIS बना, 1974 में BASEL committee बनी, BASEL committee में 27-28 members हैं, चेंज होता रहता है, it increases-decreases, currently 27-28 members देखने मिलेंगे, इंडिया is also part of it, इनके दौरा जो recommendation दी गई, पहली recommendation को BASEL 1, 2nd recommendation को BASEL 2, 3rd recommendation को BASEL 3 कहते हैं, objective कहें है, हासल क्या करना चाहते हो, banking sector को safe बनाना चाहते हो, किसी भी financial crisis, economic crisis से बचाना चाहते हो, risk कम करना चाहते हो system के अंदर, ऐसे लोगों को loan दे दिया, जो आपस नहीं चुका पाएंगे तो risk बहुत रहता है, और banks में transparency बड़े, पारदर्शिता बड़े, banking sector जादा से जादा transparent बड़े, एक standard बन सके, एक rule regulations बन सके, इसके लिए इसको बनाया गया था, आईए सीधा, BASEL 1 के उपर चलते हैं, BASEL 1 क्या है, BASEL 1 में एक term आपको देखने मिल रहा है, risk weighted asset, अब ये होता क्या है, पहले तो capital risk weighted asset ratio समझ लीजे, risk weighted asset का मतलब है, asset का मतलब है, banking sector के अंदर मतलब, बैंकों ने जो लोगों को loan दिया है, वो bank के asset होते हैं, जिन पर bank को EMI मिलती है, interest मिलता है, अब loan दिया है, किसी bank ने, और वो person loan वापस ना करे bank को, तो bank का एक loss हो जाएगा, bank का asset अपनी duty परफॉर्म नहीं कर रहा होगा, जिसे हम कहेंगे non-performing asset, NPA, अब जब कोई bank अपनी duty नहीं परफॉर्म कर रहा होगा, जिसे हम कहेंगे non-performing asset, उस situation के अंदर, जब bank कों के पास, अपना loan पर दिया गया, पैसा भी वापस नहीं आएगा, तो bank के लिए risk बढ़ेगा, आप ऐसे लोगों को loan दे ही क्यों रहे हो, जो की risk ही है, अच्छा चलो दे भी दिया, तो एक काम करो न, अगर आपने out of 100 rupees, जैसे 30 rupees ऐसे लोगों को loan दिया है, जो risk ही है, अब 30 rupees का capital अपने पास भी रखो, मतब कल जाके अगर यह 30 rupees वापस नहीं आते हैं, आपके पास तिजोरी में, एक 30 rupees का amount बढ़ा है, ताकि आपकी financial position safe रहे, अचानक से बहुत जादा financial position खराब ना हो जाए, क्योंकि bank का खुद का पैसा थोड़ी ना है, हम लोग जमा कराते हैं, हम लोग deposit करते हैं, तब जाकर bank के पास पैसा आता है आगे loan देने के लिए, तब जाकर bank के पास पैसा आता है आगे loan देने के लिए, इसी लिए मुद्दे की बात इतनी सी है, कि banking sector के अंदर, अगर आप सुधार करना चाते हो, तो कुछ better rules and regulations बनाओ, जिनके तहत जितना पैसा आपने risky areas में loan के तौर पे दिया, उतना ही पैसा आप तिजोरी में reserve के तौर पे रख लो, उस पैसे को जो आप risky asset को अपने पास, risky amount को अपने पास रख रहे हो, उसे कहते हैं risk weighted asset, कि risk को देखते समझते हो, out of total money, कितना money आप अपने पास reserve में रख रहे हो, capital के तौर पे रख रहे हो, दूसरा concept होता है capital adequacy ratio, कि कितने ratio में, कितने अनुपात में, capital प्लस tier 2 capital प्लस risk upon risk weighted asset, होड़ी देर दो, अपने आप में थोड़ी देर में समझा दूँगा, एक बार फिल लिखते हो, क्योंकि मेरे को उसके लिए basal 1 के बारें बताना होगा, basal 1 साल था 1988, credit risk को कम करना था, और ये question बन सकता है, कि basal 1 की main opportunity, opportunity या object किया था, जिसके लिए वो काम करना चाहता था, that was to reduce the credit risk across the world, और पूरे दुनिया में, around the world, unexpected credit risk पैदा होता था, loan दे दिया, वापस नहीं मिल रहा, क्या करें, इसलिए condition मनाई कि, minimum capital requirement होगी, कि out of total money, जितना पैसा आप loan पे दे रहे हो, उसका कुछ percentage पैसा, risk weighted asset के तौर पे, आपको अलग से save करके रखना है, ये काम था, basal 1 का, basal 1 ने main objective ये पूरा किया, पूरी तरह credit risk को focus किया, इन्होंने साफ तौर पे बता दिया, कि risk weighted asset कितना रखना है, 8% fix किया, 8%, मतलब risk profile evaluate करेंगे, कि देखो, for example, 4 लोगों को लोन दिया है, 1, 2, 3, and 4, फर्स जो है, वो salaried employee है, time पर salary आती है, एक तरिक, ठीक है न, उनको लोन दिया है, 1,00,000 रुपे का, इनसे, पूरे पूरे chances है, कि ये पैसा वापस करेंगे, 100% chances है, इनके लिए कुछ पैसा आप रिजर्व में नहीं रखो गए, second category, एक ऐसे व्यक्ति हैं, business कर रहे हैं, ठीक है न, उन्होंने लोन लिया, 1 करोड का, chances हैं, कि ये 80% अपना पैसा लोटा देंगे, 20% chances हैं, ना लोटा पाएं, ठीक है न, इसके इलावा, third category, ऐसा एक व्यक्ति, जिसकी salary बहुत कम है, पर उन्होंने लोन बहुत ज़्यादा लिया हुए, 1 CR का, 50-50% chance है, कि ये पैसा लोटा पाएंगे, और 50% chance है, कि नहीं लोटा पाएंगे, और last हो गया, कि ऐसा कोई व्यक्ति है, ऐसे कोई भी person है, जिनको पैसा लोन पर दिया है, let's say 1 CR रूपीज, 90% chance हैं, कि ये पैसा नहीं लोटा पाएंगे, 10% chance हैं ये लोटा देंगे, फिर ऐसे इनसान को लोनी क्यों दिया, इसलिए दिया, कि इनको से higher interest rate charge किया जा सकता है, इनसे जादा interest rate charge किया जा सकता है, इसलिए लालच में बैंक ने इनको लोन दे दिया, जानबूच के लालच में बैंकों ने इनको लोन दे दिया, अब बेसल की जो requirement है, उसके हिसाब से 8% आपको risk-weighted assets का अलग रखना जरूरी है, 8% रखना is very very important, पैसा capital के तौर पे 8% अलग रखना है, ऐसा बेसल वन ने कहा, 1988 में जो introduce किया गया था, उसने कहा, इसके बाद आपने पैसा separately रख लिया, capital के तौर पे, तो यह दिख रहे हैं कि आप चाहरे हो कि future के risk से खुद को protect कर सको, इंडिया ने इसको कौन से साल में अडॉप्ट किया, इंडिया ने इसको कौन से साल में अडॉप्ट किया, और क्या किया भी है, जी हाँ हमने अडॉप्ट किया हुआ है, और हमने काफी लेट जाकर 1988 में बना था, बट 1999 में 11 साल के बाद हमने इसे अडॉप्ट किया इंडिया आज बेसल वन की रेक्रमेंडेशन को फॉलो करता है आठ परसेंट रिस्क वेटेड आसेट क्रेडिट रिस्क कम करने के लिए हम रखते हैं ताकि जो बॉरोर जणों पैसा लिया है जो वापस नहीं कर पा να रहें अपना अलग से कुछ पैसा क्यापिटल में रख दे रहें कि अगर ये बाइचांस पैसा ना लोटा पाए ल्टिमेटली बैंक की फेनैंचल कंड़िशन खराब ना हो banks ऐसे ही आगे चलते रहें इसलिए अलग से पहले से ही कुछ पैसा जोड के रखा जा रहा है simple as that इसलिए बेजल वन नॉर्म बनाए गए थे बेजल वन नॉर्म इसी रीजन की वैसे बनाए गए थे objective समझ आ गया question बनेगा कि इसका objective था financial institutions adequate adequate capital maintain करें proper quantity में पैसा रखें एक जगह अलग से रखें ताकि कुशन मन जाए मतब रिस्क से बच सकें बिल्कुल सही बात है question बन सकता है कि minimum capital adequacy ratio जो risk weighted asset का है वह 8% होगा बिल्कुल सही बात है आपको ती देखो risk weighted asset और capital adequacy ratio का एक रिष्टा समझो और बहुत simple है बहुत सिंपल है risk weighted asset मतलब कितने लोगों को आपने लोन दिया उनमें से कितना percent पैसा risk पर है उसमें आपका जो आप पैसा लोन पर दे रहे हो risk weighted asset का एक ratio बना के चलना होता है total capital का 8% है यहाँ पर मतलब tier 1 capital के अंदर और tier 2 capital के अंदर आपको इतना पैसा जोड़के रखना है tier 1 capital के अंदर tier 2 capital के अंदर ताकि आप अपने risk weighted assets के लिए भरपाई कर सको minimum capital to risk weighted asset ratio पूरा हो जाए ठीक है ना out of the total capital जो आपने total capital total पैसा बैंक के पास है उसमें से आपको कुछ percentage पैसा यहाँ पर 8% है risk weighted asset मान के अलग से रखना पड़ेगा capital adequacy ratio का formula क्या है capital adequacy ratio का formula है और यह exam में पूछा दा सकता है क्योंकि basal 3 के बारे में question बना है तो इसके ओपर भी question बनने की काफी गुंजाईश है tier 1 capital upon tier 2 capital divided by denominator याद रखना ज़रूरी है risk weighted assets risk weighted assets कि ऐसे लोग मान लेते हैं 5000 करोड के लोग risky हैं उतना आपको tier 1, tier 2 capital के अंदर पैसा रखना पड़ेगा 8% आपका capital adequacy ratio यह maintain करना होगा 8% मतब tier 1, tier 2 में 400 करोड पड़ा होना चाहिए तब यह आप 5000 करोड का exposure deal कर पाऊगे और यह इसका 8% हो गया 8% हुआ के नहीं वह 500 करोड दस होता है यहां 400 करोड है तो यह 8% हुआ इस तरीके से tier 1, tier 2 capital के अंदर आपको कुछ पैसा रखना होगा ताकि इतने risk weighted asset को आप deal कर सको 8% risk weighted asset ratio का capital adequacy ratio में रखना होगा मतब जितना loan आपका risk है which is 5000 करोड उनके उपर 400 करोड आपको अलग से तिजोरी में रखना है tier 1 और tier 2 capital में दोनों type के capital में जहां पर tier 1 के अंदर minimum 50% होना चाहिए मतब 200 करोड यहां पर minimum as per basal 1 tier 1 capital के अंदर होगा और यह question बन सकता है आपके exam में minimal capital adequacy ratio कितना बठाया मैंने 8% बताया 8% 5000 का 8% 400 होता है 400 आपको tier 1 tier 2 में मिला के रखना है tier 1 में minimum 201 करोड तो होना ही चाहिए उससे जादा भी हो सकता है 202, 203, 204, 205 करोड भी हो सकता है पर minimum तो इतना होना ही होना चाहिए यह बात आपको याद रखनी है तो C-R-A-R, Capital Risk Weighted Asset Ratio या Capital Adequacy Ratio इस चीज को ढूनता है कि कितना पैसा बैंक के पास कैपिटल में होगा tier 1 कैपिटल अगर मैं साफ शब्दों में बोलू तो यह वो पैसा होता है जो आपको मदद करता है किसी भी मार्केट में शौक को एब्जॉर्ब करने के लिए कि बैंक बंद होने के कगार पर आ गया ऐसा एक बहुत बड़ा शौक बैंक के ऊपर है tier 1 कैपिटल में पढ़ा हुआ पैसा जब आपका बैंक दिवालिया लूट गया या बंद होने वाला है उस टाइम पर पैसा निकाल कर आप अपने उस फैनाशल शौक से उस रिस्क से बच सकते हो और आपका बैंक बंद होने से बचा सकते हो इसलिए tier 1 के अंदर आपने अलग से पैसा पहले से जोड के रखा है tier 2 के अंदर आपका वो पैसा पड़ा होता है जो कि आपका abnormal losses को absorb करने को use किया जाता है जब business बंद किया जा रहा है तो tier 1 business को बंद होने से बचाता है tier 2 business बंद हो रहा है जो losses हुए है उस losses की भरपाई करने इस्तमाल होता है यही बात आपको लिखी हुए दिख जाएगी मेरे पीछे slide में tier 1 क्या लिखा है it is the asset lying with the bank that can help it to absorb any shock without winding up business business बंद किये बिना business को बचाने के लिए tier 1 capital use किया जाएगा और business बंद हो रहा है तो tier 2 capital बंद होते time जो भी losses हो रहे हैं उनको absorb करने के लिए इस्तमाल किया जाता है इसलिए अलग से पैसा रखा जाता है बहुत साफ बहुत simple शब्दों में मैंने आपको यह बात बता दी है session को like भी करिएगा ताकि आप अपना support show कर सके तो minimum 0% हो सकता है risk weighted asset और maximum 100% हो सकता है हमने का है 8% capital adequacy ratio तो हम maintain करके चलेंगे चलेंगे थाकि credit risk को उधार दिया और वापस नहीं आया उस risk को हम minimize कर सके यह बात ध्यान लखेगा यहां पर अलग-अलग asset classes की चर्चा नहीं की जा रही है कि equity में कितना पैसा होगा और जगों पर कितना पैसा होगा यहां पर सिर्फ credit risk की बात की जा रही है यह internationally active banks के लिए बनाय गया था जैसे की standard charter जैसे की bank of America जैसे की SBI जो दुनिया भर के international countries के level पर दूसरे देशों के अंदर काम करते हैं यह domestic banks के लिए शुरुआत में नहीं बनाय गया था यह बात ध्यान रखिएगा तो इसी लिए इसको बनाया गया इसमें कमी थी कई बार bank जो होता है न वो सारी जानकारी अपनी balance sheet में नहीं provide करता कई सारे off balance sheet items रह जाते हैं यह उन off balance sheet items को cover नहीं करता bank ने कई पर guarantee दी हुई है कि अगर आपके पास पैसे की कमी हुई बैंक आपको पैसा देगा उनको note नहीं करता है और नहीं यह देखता है credit worthiness of borrowers कि ऐसे लोग जिनको credit मिलना चाहिए क्या उनको credit मिल रहा है credit मतलब उधार देना credit worthiness देखी जानी चाहिए इनके द्वारे strict condition मना देनी चाहिए कि आग से बचने के लिए fire extinguisher खरीद रहे हो अरे आगी मत लगाओ ना ऐसे लोगों को loan ही मत दो जोखिम अपने आप होगा ही नहीं सर्फ ठीक ठाक लोगों को loan दो जो की उधार चुका सकते है जिनकी credit worthiness आई है पर इन्होंने credit worthiness को भी focus नहीं किया यह था बेसल 1 committee का जो सिफारिश है थी की recommendation थी फिर आती है बेसल 2 committee की recommendation 2004 के अंदर 2004 के अंदर बेसल 2 committee की recommendation के हिसाब से आपको देखने मिलेगा कि दुनिया के अंदर एक particular level पर risk को balance करने के लिए risk को manage करने के लिए हमने और tighter conditions बनाए और तीन pillar में बाठ दिया बेसल 2 के सिफारिशों को pillar 1 minimum capital required की तुम्हें पैसा capital में रखना है वो तो बेसल 1 में भी रखना था यहां भी रखोगे एक और चीज़ आड़ कर दी supervisory review अब जैसे school में होता है न class teacher 2 minute के लिए school से class से बाहर गई और बच्चे उतनी देर में शोर मचाने लगते हैं teacher के सामने सब चुप हैं जैसे teacher भार गई तब पता चलेगा class कितनी शरारती और कितनी शरारती नहीं है तो teacher को वहाँ पे एक monitor छोड़ना पड़ता है आपके school में भी होते होंगे monitor मेरे में भी थे जो कि class को शान्त रखने की कोशिश करता है वो supervise करता रहता है ताकि in the absence of the teacher शान्ती बनाई रखी रह सके बहुत प्यारा एक्जामपल है ध्यान से सुनना मैंने क्या बोला बहुत बहुत प्यार एक्जामपल है तो बेसल 2 के हिसाब से supervisory review regular basis पर करना है monitor करना है regular basis पर ताकि जो पैसे की requirement है बैंकों क्योंकि वो भी पूरी होती रहे और पैसा सही तरीके से manage कर सके बैंक और गलत जगह पर invest ना करे it should be done so that supervisory review happens supervisory review करना जरूरी है disclosure and market discipline यह तीसरी condition है कि बैंक खुद अगर किसी problem का सामना कर रहा है किसी risk का सामना कर रहा है तो आगे आकर disclose करे क्योंकि जनता जिन्नोंने पैसा लगाया बैंक के अंदर उनको विश्वास की अधार पर पैसा लगाया तो उनको कोई भी भुरी ख़बर या अच्छी कबर तुरंत मिलनी चाहिए completely मिलनी चाहिए और क्योंकि तुरंत उन्हें खबर मिलनी चाहिए उसको बढ़ावा देने के लिए हम market discipline को बढ़ावा दे रहे हैं disclosure को बढ़ावा देने कि bank खुद से discipline में रहे हैं खुद से जानकारी दें public को जो भी necessary information है ताकि bank के risk के उपर एक लगाम लगाई जा सके bank का risk minimize किया जा सके, कम से कम किया जा सके Basal 2 का भी वही objective था इंडिया के अंदर और बाकी दुनिया के अंदर अभी पूरी तरह implement होने बचे हैं अलागी इंडिया इन norms को follow करता है बड़ पूरी तरह 100% पूरी दुनिया में follow होने बचे हैं 2004 में Basal 2 guidelines बनाई गई थी उसको बात में इंडिया ने adopt किया और तीन main objective मैंने बता दिये capital adequacy ratio और कितना capital adequacy ratio जो minimum capital required है सेम Basal 1 में जितना था उतना ही यही पर है आठ परसेंट रखा गया बट एक चीज में बदलाव हो गया वो है tier 3 capital भी जोड़ दिया गया अब यह क्या है सुनो ज़रा ध्यान से Basal 2 की recommendation सिफारिश है बड़ी important है मार लिए Basal 1 में हमने पढ़ा tier 1 tier 2 दो तरीके का capital था tier 1 है कि bank को दिवालिये से बचाने के लिए जो पैसा इस्तमाल किया रहता है tier 2 capital है कि bank अगर दिवालिया निकल गया बरबाद हो गया तो जो bank के losses हुए है उन losses से deal किया रहा सके और अब Basal 2 recommendation के अधार पर एक और नया tier जुड़ गया जी tier 3 capital और equation exam में बन सकता है कि Basal 1 के अंदर tier 3 tier introduce किया गया था नहीं नहीं बेजल 2 के अंदर introduce किया गया था अब एक सवाल और बनेगा आपसे और आप हो जाओगे बहुत ज्यादा confused और confusion की कोई दरुवत है नहीं सवाल यह बनेगा कि Basal 1 के अंदर बोला था कि 8% capital T1 T2 में रखना है और मैंने बोला था T1 में minimum 50% तो हो गई होगा मतब minimum 4% तो इधर से आए गई आएगा है ना बाकी T2 और T3 फूला पूरा करेंगे पैसा बाकी पैसा T2 capital T3 capital से इखटा के रहेगा capital का मतलब जो पैसा बैंक के इन्वेस्टर्स ने निवेशकों ने दिया है और उस पैसे को अलग रखा हुआ है इसको कहिंगे capital यह सारे banks पैपलिकेबल होगा चाहे domestic हो चाहे internationally active हो याद करो Basal 1 ने क्या कहा था Basal 1 ने कहा था सिर्फ international no domestic Basal 2 कह रहा है international भी और domestic भी फर्क हुआ के नहीं हुआ Basal 1 में दो tier थे T1 प्लस T2 यहाँ पर तीन tier है T1 प्लस T2 प्लस T3 वहाँ पे सिर्फ credit risk को देख रहे थे यहाँ पे सब कुछ करने की बात की जा रही है supervisory jurisdiction को बढ़ावा देने की बात की जा रही है यहाँ बात की जा रही है कि market discipline मना रहेगा disclose करेंगे capital requirement 8% की पूरा करेंगे जो आपका पहले उसमें कहा था बेजल 1 में कहा था एक और बात कही गई बेजल 2 के अंदर एक और नई चीज जुड़ी है CCB maintain करने की बात करी थी CCB क्या है capital conservation buffer capital conservation buffer आप buffer में कुछ पैसा बचा कर capital को conserve करके रख रहे हो सिंपल शब्दों में तो इसका यही मतलब हुआ थोड़ा और इसको अगर deep में जाके देखते हैं इसको हम कहते हैं capital conservation buffer कि capital आप safe रख रहे हो अलग से banks को buffer बना के रखना पड़ रहे हैं और कब normal situation के दौरान जब economy economy में क्या होता है उतार चड़ावाता रहता है कभी नीचे कभी उपर कभी नीचे तो जब normal situation है boom की situation है देश में जादा महंगाई नहीं है देश की growth लगातार लगातार और लगातार चली जा रही है उस time पर आप पैसा इखटा करके buffer में रख लो जैसे होता है ना आज अगर गेहूं की फसल चावल की फसल धडलने से हो रही है बिना किसी रुकावट के तो आप उस time पर आप गेहूं को cold storage में रख सकते हो storage में भंडार में store कर सकते हो ताकि जिस दिन गेहूं की फसल खतम हो जाएगी खराब हो जाएगी हमारे पास होगी नहीं उस दिन buffer से निकाल कर हम पैसे का इस्तमाल कर सके हैं जब इंडिया में lockdown था 2020-21 के अंदर COVID-19 pandemic के दौरान हमने CCB को 6 महीने तक defer कर दिया था पोस्पोन कर दिया था reason समझ रहे हो क्यूं हालत अर्थवस्था की थी बहुत ज्यादा खराब कोविड के दौरान इसी लिए bank जो capital conservation buffer normal times में बना के रखते थे ताकि जब भी आगे जाके stress की situation में जब भी problem आए और loss हो उस loss से जूझा जा सके उस loss से जूझा जा सके उस loss से डील किया जा सके इसी के लिए capital conservation buffer बनाया जाता है normal situation में एक कावत एंगरेजी में the more you sweat in peace the less you sweat in war UPSC civil service exam के लिए भी यही खेल है दोस्तों के आपका जब भी अभी शान्ती का समय है 300 दिन से भी कम समय रह गया है प्रिलिम्स में जब आप यह video देख रहे हैं live recorded देख रहे हो तो और कम time रह गया होगा दोजार 24 के exam में यह शान्ती का समय अभी महनत कर ली अभी 10 से 12 घंटे दिन की पढ़ाई कर ली अभी answer writing कर ली हमारे P2Y batch में admission लेकर आपने test series कर ली weekly basis पर live classes recorded lectures सारे books पढ़ ली सब यह कर लिया तो आप clear कर जाओगे 24 के exam और main clear कराने की guarantee हमारी है main residential program के through इस time पर आप अगर कर लेते हो पढ़ाई तो कर लेते हो otherwise फिर तो जब paper आएगा उस दिन क कुछ नहीं आएगा समझ तो फिर आपका हो गयार काश पड़ी लेता तो capital conservation buffer बनाने के लिए CCB बनाने के लिए जो recommendation दी गई वो दी गई आपका basal 2 के द्वारा capital conservation buffer बनाएंगे और protect करके रखेंगे किसी भी आने वाले future losses को lockdown के दौरान इसको postpone किया गया था बेसल standards के हिसाब से capital conservation buffer 2.5% risk weighted asset का बना के चलना है हम भी 2.5% पूरा रखना चाहते हैं पर हम यह तुकड़ों में बाट बाट के कर रहे हैं हम नहां 0.625 के 4 portion में बाट बाट के कर रहे हैं 0.625 0.625 कितना हो गया मिला कर यह हो गया आपका 1.25 इंटु टू करो मतब टोटल 0.625 0.625 0.625 को चार बार टोटल करोगे तो 2.5 आएगा हम यह धाई परसेंट बना के चलना चाहरे हैं 0.625 के 4 installment में अभी कोविड के दौरान जो installment पूरी करनी थी हमने उसे postpone कर दिया था क्यो कुछ किताबों में है कई बड़ी-बड़ी किताब है बड़े-बड़े author बड़े-बड़े writers इसको ignore कर देते हैं तो RBI took a mature decision to push back the deadline of adding 0.625% as capital conservation buffer 2.5% का capital conservation buffer इंडिया को maintain करना है जिसकी शुरुआत बेसल 2 के अंदर होई थी और बेसल 3 में भी इसको continue किया international standards के कई provisions इंडिया मानता है और इसी लिए इंडिया इसको बना के चलना चाहता है यह बात आपको याद रखनी है CCB क्या है capital conservation buffer क्या है बेसल 1 के मुकाबले बेसल 2 जादा comprehensive जादा comprehensive approach थी सारे बैंकों पर applicable था बट इसकी भी एक चुनौती थी इसका भी एक चैलेंज था इट वस कॉस्टली फॉर बैंक्स टू डू अब एक सिंपल बात समझो बैंक जितना पैसा जनता को लोन में दे सकता था उसे ना दे कर अपनी तिजोरी में buffer के तौर पर रख रहा है capital के तौर प दे नहीं पा रहा और लोन पर नहीं दे पा रहा तो पैसा कोई return नहीं दे रहा है आप कुछ कमा थोड़ी ना पा रहे हो उस पैसे से इसलिए तो यह negative है इसलिए तो बहुत ज्यादा costly बहुत ज्यादा costly बहुत ज्यादा खर्ची जो आपका expensive complex बन जाता है बैंकों के लिए चोटे बैंक कैसे maintain करेंगे बताओ जरा नहीं बता दीजिए चोटे बैंक कैसे maintain करेंगे बड़े बड़े बैंक तो फिर भी maintain कर सकते हैं आखिरकार चोटे बैंकों का क्या चोटे बैंक कैसे maintain कर पाएंगे इसलिए negative है इसका बेजल 2 का फिर आता है आपका बेजल 3 बेजल 3 रिस्क के साथ डील करने के लिए नहीं बलकि उसके इलावा मार्किट रिस्क मार्किट में अचानक से क्षिटुएशन ऐसी आजाए जैसे कोविड के दॉरा नाई थी जहां पर अचानक से पैसे की डिमांडी कम हो जाए लोग घर पे बैठे हैं घर पे बंद पड़ें ऐसे मा commodity risk चीज़ों के दाम, commodities के दाम, Sona के दाम, Gold के, Silver के दाम बढ़ जाएं, change हो जाएं, foreign currency risk, dollar, rupee के, dollar, euro, के, Indian rupee के दाम, Indian rupee और dollar के दाम, euro के दाम change हो जाएं, depreciation, depreciation, devaluation, devaluation, kuch भी हो जाए, मतब रुपे और dollar में जो stability है, the prices में, है वो fluctuate करने लगे या कोई भी ऐसे व्यापार की वज़े से रिस्क पैदा हो रहा है टियर थ्री कैपिटल एडिशनल कैपिटल है उस रिस्क को सॉल्व करने के लिए उस रिस्क को दूर करने के लिए यह आपको याद रखनी है थर्ड एंड मोस्ट इंपोर्टेंट नॉर्म जो बेजल थ्री है अब उसकी बात करने हम जा रहे हैं बेजल थ्री को प्रड्यूस किया गया 2010 में क्योंकि 2008 में एक बहुत बड़ा अमेरिका में आर्थिक संकट आये था मंदी शुरू हो गई थी रिसेशन शुरू हो गया था बेजल थ्री रिक्वाइरमेंट लाने की जरुवत पड़ी इसलिए बेजल थ्री को लाया गया 2010 के अंदर बेजल थ्री गाइडलाइन्स रिलीस की गई दीज वर इंटर्ड्यूस बिकॉज फैनेंचल क्राइसे ऑफ टू थूजन एट क्योंकि जरूवत लगी के बैंकिंग सिस्टम को सेफ बनाना है डेवलप्ड कंट्री तो कैसे भी सुधर जाती है अपने आपको प्र इनको को स्टेबल बनाने के लिए इनकी प्रॉब्लम्स थी उनको दूर करने के लिए यह नए सलूशन लाए गए ताकि बैंक वो तरीके की गलतियां फिर से ना करें अमेरिका के बैंकों ने गलतिया करिये क्रिकेटर बिना हेलमेट के क्रिकेट मैच खेलेगा और सर पे और खुद पैसा उन्होंने आगे से बैंक को भी तो कहीं से पैसा लेना होता है तो बैंक शॉट टर्म में पैसा लेता था कि मैं आपको एक दो महीने तीन महीने बाद वापस कर दूँगा अच्छा रिटन दूँगा और आगे लोन पर दे दिता था लोन जिनने दिया वो वापस नहीं कर रहे और बैंक इस वज़े से आगे जिनसे खुद पैसा लिया वह वो भी वापस नहीं कर पा रहा था बैंक को ने बहुत जादा रिस्क उठा लिया था और ऐसे ऐसे लोहों को लोन दे दिया जो डिजर्व नहीं करते थे जन्हें का जाता है टीजर लोन के आपकी credit worthiness नहीं है कोई बात नहीं, आपको इतनी attractive conditions पे loan देंगे कि घर खरीदना एक करोड का, कोई बात नहीं 10 लाग रुपे लाओ, 90 लाग रुपे का loan हम देंगे 10 लाग तो कोई भी arrange कर लेगा तो लोगोंने मकान खरीदने शुरू करे और जब लोगों की jobs जाने लगी जब अमेरिका में recession आने लगा तो नौकरिया गई, नौकरिया जाने से अब वो EMI कैसे चुकाएगा बंदा bank का नहीं चुका पाएगा, EMI गया EMI नहीं पे कर पाएगा, फिर क्या होगा फिर आपको देखने मिलेगा जब EMI भी नहीं पे कर पाएगे नेक्स चीज़ आपको देखने मिलेगी के बैंकों को उसका पैसा वापस नहीं मिल पाएगा लोन वापस नहीं मिल पाएगा लोन NPA होने लगेंगे, NPA बढ़ने लगेंगे और इस वैसे अमेरिका के बैंक बंद पढ़ गए इसलिए बैंक के अंदर मजबूती बैंक को प्रोवाइड करने के लिए ट्रांस्पिरिंथी प्रोवाइड करने के लिए बैंकिंग सिस्टम को सुधारने के लिए बैंकिंग सेक्टर की शौक एब्सॉर्बिंग कपैसिटी को बढ़ावा देने के लिए हमने बेजल 3 norms पेश करें और India is in the process of implementing it हम धीरे-धीरे करके phase-wise manner में इने implement करने है बेजल 3 तीन parts में है part 1, pillar 1 है minimum capital and liquidity requirements वही वो capital के requirement इसमें कुछ पैसा tier 1 capital में रखना है tier 2 capital में रखना है कुछ capital conservation buffer में रखना है ताकि जो weak banks थे वो अपनी situation change कर सका है, अब समझो एक बात एक bank है, पूरा example के साथ समझा रहो तो ध्यान से सुनना यूँकि बहुत असान है concept, मुश्किल नहीं है एक bank है, जिसका नाम है bank 1 bank 1 के पास कुछ capital है हर company को कुछ capital रखना पड़ता है company खोलते time कुछ capital रखना पड़ता है, मतलब owner जो है company के, या investor जो है वो कुछ पैसा लगाते है company में, जिसे उसका capital या पूंजी कहते है जो कि equity share capital हो सकता है preference share capital हो सकता है, अभी मैं आपको financial market वाली class पढ़ाऊँगा तब बताऊँगा यह क्या होते है equity and preferential share capital equity share capital का मतलब है owner जो है, जैसे Elon Musk Twitter के owner है जैसे मुकेश Ammani Reliance के owner है गौतम अडानी अडानी ग्रूप के owner है इसे कहते है equity shares दूसरा होता है आपका preference shares preference shares में आप company के मालिक नहीं हो बट आपको एक preferential fixed percentage पैसा company guaranteed देती है हर साल का कि आपको मान लीजे एक लाग रुपे साल का दिया जाएगा तो दिया जाएगा, guarantee है equity shareholders को हमेशा बचा कुचा profit मिलता है मान लो एक business में 10 लाग का profit है 2 लाग bank का loan था वो चुका दिया ठीक है ना उसके इलावा आपको देखने मिलेगा कि bank को या कोई company को tax भी देना पड़ा एक लाग रुपे का वो भी चुका दिया बचा कितना? 7 लाग रुपे 7 लाग मेंसे preference वालों का पैसा भी काट लो फिर इतना बचा? 6 लाग रुपे ये मिलेगा equity shareholders को जो भी बचा कुच है मान लो ये जीरो होता तो जीरो मिलता preference shareholders को या जिन से loan लिया है उन्हें तो उनका पैसा वापस करना पड़ेगा equity shareholders फाइदा लेते हैं फाइदा इनका unlimited होता है अगर ये आपका 60 lakhs का profit ना होता 60 करोड का होता तो पूरा मिलता और loss भी असी में तोता है ये अगर loss होगा तब भी उठाना पड़ेगा तब भी खुदी जेलना पड़ेगा तब खुदी survive करना पड़ेगा अब बेजल 3 guidelines जो release हुई वो इन losses को कम करने के लिए बनाई गई गई थी ग्लोबल लेवल पर ऐसे capital adequacy ratio maintain किया जाए ताकि जादा से जादा protect कर सके global financial problems को इसके लिए हर bank को अपने जितना equity share में पैसा पड़ाए जैसे अगर कोई weak bank है सरकारी bank है उसके shareholder उसमें पैसा लगाते हैं उनों पैसा डालते हैं तो उस bank के अंदर वो उसका capital है और वो capital इसलिए रखा गया है कि किसी future loss से आप deal कर सको future loss का मुकाबला कर सको अब basal 3 recommendation के साब से आपको कुछ minimum पैसा capital में रखना पड़ेगा basal 3 की खास यह थी कि tier 1, tier 2 बस यह दोनों capital बचे थे tier 3 को खतम कर दिया था जो tier 3 लाया गया था उसको समाप्ट कर दिया गया था tier 3 was finished हमने इंडिया ने क्या इसको adopt किया यह समझते है world level पर minimum tier 1 ratio रखने की बात हुई 10.5% कि minimum level पर हम tier 1, tier 2 10.5 maintain करेंगे इंडिया ने कहा हम एक कदम आगे हैं हम global level से एक कदम आगे हैं एक परसेंट जादा रखेंगे ताकि दुनिया का भारतिय बैंकों में विश्वास बन सके हमने कहा tier 1 और tier 2 capital में मिला कर हम 11.5% परसेंट पैसा रखेंगे दुनिया के बाकी banks के मुकाबले जादा world इस बात से हैरान होगी परिशान होगी अरे ताकि पैसे की जो कमी है उस पैसे की कमी को हम दूर कर सके याद करो इंदर धनुष हमने पढ़ा था A, B, C, D, E, F, G तो बोला साफ कि हम और पैसा डाल कर capitalize करेंगे इंडियन बैंक्स को और 11.5% maintain करेंगे 11.5% वर्ल्ड लेविल पर 10.5% की बात थी हमने का एक कदम आगे है Capital Risk to Weighted Asset Ratio हमारा 9% होगा और 2.5% हमारा Capital Conservation Buffer होगा तो टोटल कितना हुआ टोटल हुआ 11.5% बाकी देश 8% प्लस 2.5% कर रहे थे हमने का 9% प्लस 2.5% करेगा हमारा इंडिया सबका बदला लेगा इंडिया अब सबसे ज़ादा हमने इंडिया के अंदर RBI की Conditions के साब से Minimum Capital Adequacy रखने की बात करी विच वस 10.5% Higher than the Basal Requirement जहाँ पर Minimum Tier 1 Capital जो Tier 1 प्लस Tier 2 का जो Capital होता है वो 9.5% था Capital Conservation Buffer 2.5% था Capital Conservation Buffer देश Maintain करके रखे हैं तो अच्छा है इन्होंने इसको Compulsory बना दिया और इसको एक नया नाम दे दिया उस नए नाम को हम कहते हैं Counter-Cyclical Buffer क्या कहते हैं इसे Counter-Cyclical Buffer मैं लिख देता हूँ कहीं पर Counter-Cyclical Buffer Counter-Cyclical Buffer बनाए गया 0 से 2.5% का कि जब भी कोई Adverse Situation आया उससे बचने के लिए आपके पहले से पैसा पढ़ा रहें आपके पास पहले से पैसा हो यह है Counter-Cyclical Buffer एक था Capital Conservation Buffer वो तो पहले से था ही था Capital Conservation Buffer वो तो पहले से था ही 2% का उसके यह Additional है वो 2.5% का पहले से था ही उसके यह Additional है और Extra है Counter-Cyclical Buffer इसे कहते हैं 0 से लेकर 2.5% तक रखने की बात की गई Counter-Cyclical Buffer को ताकि किसी भी उतार चराव अगर Economy में आये तो उससे Protect करके देश रख सके हैं इसके लिए Counter-Cyclical Buffer बनाये गया Capital Conservation Buffer बता दिया Counter-Cyclical Buffer बता दिया Eliminate कर दिया Tier 3 Capital को जो C.A.R. requirement थी Capital Adequacy Ratio की बाकी देशों के लिए 8% इंडिया ने बढ़ा दिया इंडिया ने अपना 9% रखने की बात करी बाकी देशों के लिए 8% आचा 8% में पहले Tier 1 में T1 के अंदर 4% रखना पड़ता था अभी बताये था आपको थोड़ देर पहले याद करो Tier 1 में मैंने क्या बोला था 4% minimum रखना पड़ता था I think मैंने starting में लिखा था चले, I've written it somewhere 4% रखना पड़ता था Tier 1 के अंदर Tier 1 प्लस Tier 2 और Tier 3 कैपिटल तो इस बार खतमी कर दिया 4% पहले रखना पड़ता था तिल बेसल 2 बेसल 3 में अब आपको 6% रखना पड़ेगा बाकी देश 8% मेंटेन करेंगे हम 9% करेंगे हम 9% करेंगे और 6% Tier 1 में as per BASEL 3 पैसा रखा जाएगा एक ये बदलाव ये चेंज आया ये चेंज आपको देखने मिले जिससे एक liquidity requirement के उपर हम condition set कर पाए एक leverage ratio के उपर एक capital requirement ratio के उपर in very simple words हमने कोशिश करी कि जादा से जादा पैसा हम safeguard करके रख सकें ताकि किसी भी risk से हम deal कर सकें जूज सकें इसको implement करने की deadline March 2019 थी इंडिया के अंदर पर वो COVID की वज़े से postpone कर दी गई थी defer कर दी गई थी पहले 6-6 महिने के लिए defer करी थी पर Basel 3 इस टाइम पर implement करना मतलब bank को पह और burden पैदा करना वैसी bank NPA की problem से अभी बाहर निकलें इंडिया के दीरे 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 इनको change करने हैं नहीं है दोनों अलग है capital conservation buffer और आपका दूसरे वाला counter cyclical buffer ये दोनों अलग है counter cyclical buffer country के उपर है 0% से 2.5% के बीच में maintain करके रख सकता है in fact Basel committee ने तो इंडिया के RBA के efforts के लिए हमें credit भी दिया है हमें बोला है कि आप अच्छा काम कर रहे हो you are doing the right thing you are doing the step in the right direction ये बात कही है हमारे लिए इसलिए इंडिया की तारिफ की गई है next आपका liquidity requirement ये बात की गई कि हर बैंकों को 30 days का short term के जो भी खर्चे हैं उनको deal करने जितना पैसा अपने पास high quality liquid asset के अंदर cash भी कह सकते हैं आप maintain करके रखना होगा SLR CRR तो maintain किया जाता ही है ये भी बोला गया net stable fund rate के banks को stable funding profile मतलब कम से कम इतना पैसा रखना है medium term requirements को पूरा करने के लिए एक साल तक के 30 दिन से एक साल तक के खर्चों को पूरा करने के लिए हम पहले से ही CRR ratio cash में maintain करते हैं जो liquidity coverage ratio ही एक तरीके से और stable funds हम SLR में रखते हैं जिन से return भी मिलता रहे हैं तुरंट बेचकर हम अपना पैसा जो भी problem पैसे की problem है वो दूर कर सकें तो इंडिया तो पहले से ही RBI के rules के साब से CRR और SLR maintain करी रहा था liquidity coverage ratio इसलिए बनाया था कि ताकि bank के पास buffer रहे high quality liquid asset मतब जो पैसा तुरंट इस्तमाल हो सके जो immediately use हो सके cash जैसे कह सकते हैं उसके अंदर तुरंट use हो सके cash outflow को deal करने के लिए या किसी भी short term stress को deal करने के लिए bank run जैसी situation से बचने के लिए कि bank को के पैसा ही नहीं लोग बाहर खड़े हुए ताकि जादा से जादा liquidity आ सके इंडिया के अंदर liquidity coverage ratio maintain करने की बात करी फिर 30 दिन से एक साल तक का समय net stable fund rate maintain करने की बात करी ये भी maintain किया ताकि जो भी आचान से financial requirement अगर bank की आ जाती है उसके लिए भी reliability बनी रहे एक साल का खर्चा एक साल की problems को दूर करने के लिए पैसा बना रहे हैं तो ये दोनों भी इंडिया ने introduce किया ये हर देश को introduce करने की बात करी थी एक leverage ratio लाने की बात करी leverage ratio का मतलब आपने अपना पैसा कितना लगाया और कितना पैसा उधार में लिया है इसे कहते है leverage 3% leverage ratio की बात करी जैसे मैंने मेरे पास 1,00,00 रुपे पढ़ा है मैंने इस 1,00,00 रुपे को दिखा कर बैंक से 2,00,00 रुपे और लोन ले लिए और टोटल मेरे पास 3,00,00 रुपे आ गए 1,00,00 खुद का 2,00,00 बैंक से लोन जो लिया है 1,00,00 रुपे खुद का और 2,00,00 जो बैंक से लोन लिया है इसे कहते है leverage करना फाइदा लेना लोन का तो 3% leverage ratio maintain करने के लिए बेसल 3 कमिटी ने recommend किया leverage ratio of the bank in tier 1 capital to total consolidated assets मतलब आपका tier 1 capital में कितना पैसा पढ़ा होना चाहिए total consolidated assets के comparison में total consolidated assets के comparison में यह 3% इसमें सिर्फ याद करने का है जादा कुछ समझने का नहीं है तो बस इसको सिर्फ याद कर लो अभी के लिए कि क्या था क्या बोला गया था exactly कुछ जादा इसमें समझने का नहीं है सिर्फ remember है you have to ठीक है तो इस तरीके से leverage ratio बनाया गया RBI ने leverage ratio requirement Indian banks के लिए बेंटर्डूस करी ठीक है न tier 1 capital divided by total consolidated assets RBI ने कहा 4.5% करेंगे world को 3% करना है न हम 4.5% करेंगे हम एक कदम आगे है और इंडिया में leverage ratio 4.5% कर दिया धाई परसेंट के buffer के साथ धाई परसेंट पैसा buffer में पढ़ा रहेना चाहिए इंडिया ने कहा यह हमारा swag है हम चाहेंगे हम करें 4.5% बाकी देश 3% कर रहे है हम कर रहे है 4.5% वी वान्ट वी डबली शोर extra शोर हम डबली शोर होना चाहते हैं इसलिए इंडिया ने जो भी requirement एडॉप्ट करी उसमें हमेशा एक कदम आगे रहे इंडिया बैंकों के लिए कई सारे disclosure requirement रख दिये कि बैंक regularly अपने capital की position बताएंगे बताएंगे कितना पैसा उनके पास liquidity के तौर पर पढ़ा है बैंक risk तो नहीं ले रहे regularly review करते रहेंगे कितने NPAs हैं transparency को बनाए रखने के लिए ये सब introduce किया गया पूरे इस बेजल 3 norms के तहर जन विश्वास ये law लाया गया था ये bill लाया गया था ताकि हमारे देश के अंदर better governance, better administration create हो सके इसको लोग सब हमें पेश किया गया पास किया गया जिससे हमारे देश के अंदर businessman के लिए व्यापार करना असान हो जाए और हमें government की services बहुत असान तरीके से बहुत अच्छे तरीके से high quality services मिल सके please remember that जिसके लिए ये जन विश्वास, जनता का विश्वास जीतना है न इसलिए जन विश्वास bill लाया गया था actually क्या है देश के अंदर पहले 180 अलग अलग अपराद 42 laws के अंदर होते थे 180 provisions थे जो देश के 42 different different type के laws के अंदर cover होते हैं ये provisions ठीक है इनको सरकार ने decriminalize कर दिया है मतलब जो criminal offense माने जाते थे अब उनसे वो criminal offense का tag हटा दिया है वो आपरादिक मामले नहीं माने जाएंगे जिसमें आपका agriculture से जुड़े हुए कुछ मामले थे industries से जुड़ा हुआ किताब जो हम publish करते हैं publication या environment से जुड़े हुए या व्यापार trade से जुड़े हुए अलग-अलग laws थे अलग-अलग offenses थे तो 180 offenses एक सौसी अलग टाइप के अपराद 42 laws के अंदर जो पर एक criminal माने जाते थे अब उन्हें decriminalize कर दिया गया है दूसरी बात कई सारे ऐसे अपराद थे जिनके अंदर fine लगाया जाता था अब उन्हें fine से penalty में convert कर दिया अब आप कहोगे sir fine से penalty में convert करना क्या होता है fine का मतलब है कि एक judicial court मतलब एक judge एक judicial officer आपको सजा दे तो आपको punishment नहीं दी जाएगी जैसे court से punishment मिलती है उस सेम तरीके से punishment नहीं दी जाएगी आपको financial loss suffer करना पड़ेगा क्योंकि आपने कुछ गलत काम किया है पर हाँ यह नहीं होगा कि उठा के आपको jail में डाग दिया तो इस तरीके से आपको अलग-अलग offenses और penalties से बचा रहे हैं एक और बात Indian Post Office Act 1898 का एक law था पुराना कानून था Post Office Act उस Post Office Act के provisions के तहट लोगों को सजा दी जाती थी हमने यह remove कर दी है punishments Post Office Act के तहट punishments को remove कर दिया गया है जिससे publication आप कर सकते हो चीजों का असानी से जिससे सरकार चाहे तो आपको allow कर सकती है चीजों को publish करने के लिए चीजों को चापने के लिए जन विश्वास बिल के provisions में ये खास बहुत ये बात बहुत खास इसलिए भी है क्योंकि इससे ease of doing business हमारे देश में आ सकेगा हमारे देश में अलग-अलग sectors के अंदर pressure जो पढ़ रहा था ना justice system के उपर वो reduce होगा इतने court में cases चलते हैं फिर उसमें भी तारीख पे तारीख चलती रहती है तो बहुत जादा समय वेस्ट होता है तो criminal provisions में बहुत time वेस्ट होता है एक है procedural mistake आपने सारी शुरू से लेकर अंत तक प्रक्रियाई गलत करी है तो उनके अंदर अलग-अलग penalties लगती थी कुछ penalties में आपको छूच दे दी गई है कुछ पर penalty अभी भी बनाई रखी है वो तो depend करता है कि तुमने कितना बड़ा offense किया है what is the severity of offense एंवायरमेंट क्रियेट करें हमारे देश में जो की business के लिए अब समझ गए objective क्या है तो इसकी दरूद क्या थी pressure कम करना था justice system पर offenses को उनकी severity के हिसाब से situation के हिसाब से किस प्रकार का अपराद किया है उसके हिसाब से सजा देनी थी इसके इलावा जो business के अंदर barriers अरचन आते थे जो proper business environment नहीं create करने देते थे उनको दूर करना है और technical और procedural defaults खतम करने है हमें basically उनको streamline करना है उन्हें असान करना है जहाँ पेनल्टी की दरूद है वहाँ पर penalty लगाओ जहाँ पर दरूद नहीं हटाओ तो ये खास बात है इसकी इसी लिए इसको पेश किया गया था बाकी मैंने बताया Indian Post Office Act 1898 के provision जो आज के time पर बिलकुल बिकार हो गए है पुराने हो गए है obsolete हो गए है सौ साल से भी जादा का समया हो चुका है उनको 125 साल होने आ गए है तो उनका रखने का भी फाइदा क्या Post Office Act 1898 का कोई benefit तो है नहीं So they have gone obsolete वो अब पुराने हो गए है जो जरूरत नहीं है उन्हें हटा दो इसके इलावा Justice System को और बहतर बना दिया जाएगा Pendency of cases को कम करके तो ये सारी बाते हैं सरकार के लिए governance गवर्नेंस उधारना गुड गवर्नेंस क्रियेट करना बहुत जरूरी है अच्छा जीएस पेपर 2 UPSC के अंदर governance नाम का एक topic आता है किस-किस ने पढ़ लिया अब तक बताइए नहीं किया तो हमारे P2i batch में कवर कराते है गवर्नेंस बीच में मैं भी कई बार पढ़ा देता था अभी तो थोड़ा वक्त का तकलुफ चल रहा है वक्त नहीं है उतना ठीक है ना आगे भी आपको पढ़ाएंगे कभी गवर्नेंस मुद्दे की बात यही है कि पैनल्टी इसको रिवाइस किया है अच्छा आपको पता है इंडिया में कुछ ऐसे लॉज है जिन पर पैनल्टी इतनी कम है जैसे आप अगर किसी जानवर को मारते हो पैनल्टी लेकर छोड़ देंगे आपसे ऐसे कितने पुराने कानून है जो इल्लॉजिकल है कि आपने डॉग को मारा मान लीजे कैट को मार दिया रह चलते वे सरक पे चलते वे अक्सिडेंट कर दिया पच्चिस रुपे पैनल्टी यह जान की कीमत है जानवरों की जो हमें इतना सुक देते हैं तो ऐसे कई सारे लॉज यह टूटली लॉजिकल राइट नौ तो इसी लिए इनके अंदर सलूशन फाइंड जरने बहुत जादा जरूरी है तो मैंना जो करेंट इशूस आपके स सरकार ने जो ग्रीवेंस रेडरसल मेकैनिजम था उसमें भी चेंज किया है जैसे अलग-अलग कानून है सिनेमेटोग्राफ एक्ट जो सिनेमा बनता है मूवीज बनती है वो सिनेमेटोग्राफ एक्ट के तहट आती है एन्वार्मेंट प्रोटेक्शन एक्ट और मर्चंट shipping act जो कि ships को जो व्यापार करते हैं एक जगे से दूसरे जगे जाकर vessels होती है Ships होती है बड़े-बड़े जहाज होते है पानी के उनको को रिगूले के लिए इस पनिषमेंट के सकता है। उन ऑफिसर्स पी अपॉइंट किया जाएगा जो कि आपकी शिकायत है सुनेंगे जैसे मेरे को किसी कंपनी के खिलाफ शिकायत करने हैं कि उन्होंने एंवारो मेंट को डेमेज किया है एंवारूरमेंट प्रोटेक्शन आक्ट एक्जाम्पल लेना चाहूंगा हेल्थ जब हम पढ़ते हैं ना हमारी शरीर की नसों के अंदर अगर कॉलेस्ट्रॉल जम जाता है तो क्या होता है खून असानी से पास नहीं हो पाता कई सारे पुराने कानून ऐसे अठके हुए थे हमारे देश में जो एक कॉलेस्ट्रॉल बनकर काम कर रहे थे कि आप अगर बिजनिस कर रहे हो तो सौ तो आप अलग-अलग आपको कंप्लाइंस करने होते हैं कंप्लाइंस का मतलब बाते माननी पड़ती हैं सरकार से काफी हो जाता है मतलब अगर जैसे मैं छोटा बिजनेस चला रहो माइक्र स्मॉल मेडियम एंटरप्राइस और मेरे पास डेड़ सो एंप्लॉई काम कर रहे हैं तो पांसो से लेकर नौसो अलग-अलग टाइप के कंप्लाइंस मुझे करने होंगा सरकार को रिपोर्ट भेजनी हो कर दे जो आज redundant हो गए उनको कम कर दे और एक minimum लिस्ट बना दे सेफटी के प्रोविजन्स की अलग-अलग प्रोविजन्स की जो एक organization को follow करने है ठीक है न जिससे बार-बार इनको follow करने की जो financial cost होती है अब देखो मैं एक business कर रहा हूँ मेरे को तो legal knowledge नहीं है मैं तो किसी lawyer को hire करूंगा chartered accountant को hire करूंगा उनकी fees भी तो देनी पड़ेगी तो मेरे लिए तो बहुत खर्चा हो जाता है ना यह खर्चा अब नहीं होगा तो यह स्ट्रीम लाइन करेगा एक regulatory cholesterol जिसको हम कह सकते हैं उसको कम करेगा regulatory यह newspaper के अंदर article में लिखा था इसलिए मैं आपको ज problems जम गई हैं बंद गई हैं जिस वह से justice टाइम पर मिल नहीं पाता तो आप बिना किसी डर के बिना किसी टेकनिकल और प्रोसीजरल डिफॉल्ट करने की चिंता के बिजनेस करो यह विदाउट एनी फियर ऑपरेट विदाउट एनी फियर इसी लिए ट्रस्ट बिल्ड करना ह है governance को better good governance बनाना है citizens के अंदर जंता के अंदर बिजनेस के अंदर और government के अंदर हो विश्वास पैदा करने के लिए यह प्रावधान लाए गये हैं यह बात आपको याद रखने हैं इसी लिए तो मैं बता रहूं important है बहुत ज़्यादा इस पर अगले साल prelims में इस साल में में सवाल पूछे जाने की संभावना बहुत जाद है कि जरूरत आगरगार ठीक है अच्छा imprisonment related clauses हैं अपराद से जुड़े हुए clauses जैसे for example पहले हर पांच मैंसे दो अपराद के लिए आपको जेल भीरा जाता था you were sent to imprisonment jail भीरा जाता था तो हर clause के लिए अगर आप जेल बेड़ने लगों के लोगों को छोटी-छोटी गलतियों के लिए तो business करने के लिए बाहर बचेगा कौन सभी लोग जेल में चले जाएंगे तो इनको स्ट्रीम लाइन करने की कोशिश करी गई है लगबग 2600 2600 ऐसे clauses थे ऐसे कानून के तहट प्रवधान होते थे प्रोवि financial loss लेलिया penalty लेलिया आप देखे चुप हो जाओगे बट अगर आपको एक साल की जेल मिल गई वो आपके लिए बहुत दादर depressing हो सकती और कुछ लोग तो hardcore क्रिमिनल बनके निकलते हैं जेल से अगर 6 महिने के लिए जेल चले गए तो उस 6 महिने में उनका दिमाग ऐसा परि जैसी ही सजा मिले बहुत ज्यादा सजा ना मिले बहुत रेयर केसे में imprisonment किया जाए जेल में भेजा जाए इसी लिए आपको देखने मिलेगा कि बकायदा laws के अंदर सुधार किया जा रहा है overlapping laws उनको खतम किया जा रहा है जो अलग-अलग कानूनों के अंदर same provision की बात करते है इनको कहते है overlapping laws कि एक कानून में same बात करिए जो दूसरे कानून में करिए जैसे example देता हूं इंडिया में competition commission of India जैसी एक organization है इसका नाम कुछ समय पहले सुना होगा आपने जब Google के उपर इन्होंने penalty लगाई थी Google के उपर इन्होंने punishment लगाई थी competition commission of India के पास वही सारी power है जो power सेभी के पास है security exchange board of India के पास है जो share market की regulatory body है जो share market का देखबाल करती है insurance regulatory development authority of India उसके पास भी वही power है इरडाई के पास भी वही power है अच्छा सिर्फ इरडाई ही नहीं इसके साथ साथ आपको देखने मिलेगा कई सारी ऐसी सरकारी संस्ता है जो same power overlap रखती है टेलीकॉम regulatory authority of India जैसे मैं एक्जामपल से समझातों क्या बात कहरो एटल और वोडाफोन कल कहते हैं कि साथ मिलकर एक single company बना देते हैं एटल वोडाफोन आइडिया के नाम से एक company competition commission of India कहलेगा कि ऐसे तो आप monopoly create करोगे ऐसे तो एक company बन गई और competition खतम होगे आप customer connection लेने ज काम करते हैं इससे business पर impact आएगा तो इनकी approval इनकी permission की बहुत ज़्यादा जरूवत होती है CCI के अब ऐसी share market में जो regulatory body सेबी के उनके approval की भी जरूवत होती है दो दो body same काम कर रही है insurance company दो company आपस में जोड रहे हो दोनों को approval लेना पड़ेगा CCI से तो यह overlapping हो रहा है business करना असान रहे single body limited punishment के साथ काम कर सकें transparency आएगी इससे और इससे हमारे देश में judiciary के ओपर courts के ओपर burden कम होगा ease of living सुदरेगा जीना असान हो जाएगा जीवन जीना दीवन वितीत करना असान हो जाएगा कानून के अंदर जो unpredictability थी ना बार बार कानून बदल दिया वो frequent change नहीं होगा वो unpredictability दूर होगी देखो too much predictability and too much unpredictability both are wrong दोनों को सुधारेंगे दोनों को change करेंगे जैसे retrospective taxation का लॉल आया था सरकार बीच में Vodafone और भारत सरकार का case हुआ था आप सबको याद है हच नाम की एक company होती जिसका बड़ा प्यारा सा एक puppy होता था डॉगी होता थ था वो पीछे-पीछे follow करता था you and I in this beautiful world have you seen it do you know it हच को खरीद लिया था वोड़ा फोन ने है ना वोड़ा फोन ने खरीदा भारत सरकार ने का आपने इंडियन company के asset खरीदे है आपने भारतिय संपत्ति खरीदी है इस भारतिय प्राइवेट कंपनी की संपत्ति खरीद होगे income tax देना पड़ेगा इसमें tax का प्रोविजन हो लौही नहीं है जिसके तहत हम सदा दे सकें और टैक्स इखटा कर सकें वोड़ा फोन से सरकार ने का रुखोड है जरा सबर करो सरकार बैक डेट से कानून मना के लिए रेट्रोस्पेक्टिवली मतब जैसे आज अगर मान लेते हैं 25 अगस्त है 25 अगस्त है आज क्या डेट ह सरकार कर सकती है कि एक जनवरी 2023 से इस साल की शुरुआत से यह बोल दे कि इस साल की शुरुआत से कानून का एक प्रावधान आप एप्लिकेबल होगा जिसके तहत आपने कुछ गलत किया तो आपको सदा मिलेगी इसे कहते हैं बैक डेट से रेट्रोस्पेक्टिवली पिछ उसको तो यही लगेगा ना सरकार ने विश्वास घात किया है बार बार कानून चेंज करते की बार बार बदलाव करते की कानून में तो उनको तो यही लगेगा कि सरकार ने पीट पे चुरा भौका है विश्वास घात किया है इसलिए मुद्दे की बात यही है कि ऐसे बिल में बोलाया है कि we will not be changing it again and again, it will remain the same, retrospectively नहीं लाएंगे, आप business करो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, जो जो problems थी, regulatory bottlenecks थे, जो administration, प्रशासन या सरकार के द्वारा, अपनी मनमर्जी चलाई जाती थी, कभी approval दिया तो बहुत जल्दी दे दिया, वरना approval लटकाया हुआ है, इसको कहते है, red tapism, मतलब approval लटका दिया जाता था, कंपनिया वेट कर रही हैं कि उन्हें contract मिलेगा, सरकार देती नहीं थी, ये चीज़ है, ये गलत है, इनके इलावा जो rent seeking होती है, rent seeking समझते हो, rent seeking मतलब लोग nepotism, red tapism, corruption, इनकी वज़े से, खुब फाइला ले जाते हैं, सरकार की सेवाओं का फाइदा सरकारी करमचारी ले जाते हैं, लोगों से ब्रश्टा चार करके, corruption करके, rent seeking को रोकना है, सरकारी करमचारी अपना ज्यादा description नहीं चला सकते, अपनी ज्यादा मनमर्जी नहीं चला सकते, उनको as per the law, as per the rule books काम करना होगा, और ये काम को दावा देने के लिए जनविश्वास बिल लाया गया है, वरना unpredictability बनी रहेगी, अमान लोग कल जाके सरकार GST है, goods and service tax है, उसके rate बार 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 चेंज करती रहे, या food items जो इंडिया से बाहर export होते हैं, कभी allow कर दिया export, कभी disallow कर दिया कि आप export नहीं कर सकत criminal provisions को, हम business करना आसान बना रहे हैं, ease of doing business create कर रहे हैं, जिससे ultimately देश में, income देश की, GDP देश की बढ़ेगी, proper legal standards जब define होंगे, कितने हैं, किस हिसाब से हैं, सब पता होगा, ठीक है न, तो और जाके हमारे देश में, administration सुधरेगा, governance सुधरेगी, और responsive बनेगी, जनता की independent बना रहे हैं, जैसे RBI, जैसे SEBI, सब के पास power होगी, किसी कोई कानून break करता है, तो उनको उसके लिए सदा देने की, यह आपका सब जन विश्वास बिल के तहत हो रहा है, अगला topic जी, second topic, हम comprehensive study करते हैं हर topic को, तो अगर आपको अच्छा लग रहा है मेरा पढ़ाना, क्य content is very well researched, very deep, तो आपको इसका benefit मिलेगा, मैं इस class की PDF वसु कटारा study IQ, टेलिग्राम रुपे contact number है, उस पर आपके लिए सेव कर दूँगा, आप उस पर आके मुझे मेसेज कर सकते हैं, मैं आपको दे दूँगा, इसके साथ साथ वसु.कटारा, मेरा Instagram profile है, follow कर लेना, if you want, आपको बहुत, बहुत, बहुत benefit होने वाल है, I will ensure that you succeed, I will ensure that you see your name in the merit list, आपका selection हो सके, in fact study IQ आपके लिए कोशिश कर रहा है, कि आप लोग प्रिलिम्स जब क्लियर करोगे, इसके मेंस residential प्रोग्राम भी दिया जाएगा, आपको इसके तहर, live classes तो मिली रही हैं सारे faculties की, ज expert faculties आपको देखने मिलते हैं, तो pure English, pure Hindi और bilingual format में course available है, वसू live admission discount code अप्लाई करके आप benefit ले सकते हैं, अगला है gig workers, gig economy, स्विगी, Zomato के delivery boy आपके घर पे आते हैं, समान डिलिवर करने, ओला उबर के drivers आपके लिए काम करते हैं, आपकी cab चला कर, एक जगे से दूसरे जगे तक आपको पहुचाते हैं, अगर मैं आपको data बताओ, 2020-21 का data है, नीती आयोक का, इंडिया में 77 लाख workers, gig economy का part है, gig economy मतलब, gig का मतलब है part time, gig का मतलब है platform, platform का इस्तमाल करते हैं, जैसे मैं person हूँ, मैं delivery करता हूँ, मेरे पास एक app है, app का नाम है, Swiffy, Swiffy app पर मेरे को customers के order मिलते हैं, मैं restaurant से order उठाता हूँ, और customer के घर पर deliver कर देता हूँ, बदले मैं Swiffy app मेरे को कुछ पैसा देती है, तो मैं part time काम करूँ, मैं platform work करूँ, मैं कोई full time employee नहीं हूँ, या वो ज definition होती थी न, employment की, जिसमें employer होता था, जो आपको नौकरी दे रहा है, एक employee होता था जो नौकरी कर रहा है, और बीच में दोनों के contract है, employer employee को हर महीने salary देगा, salary मैंसे कुछ पैसा provident fund के लिए काटेगा, health insurance provide करेगा, pension भी provide कर सकता है, वो था good old employment method, now things have changed, अब freelance पे रखा जात है, अब workers को बोला जाता है कि आपको एक मुश्ट पैसा, आप हम आपके account में दे देंगे, आपको कोई salary वैलरी पर नहीं रख रहे है, जब चाहे hire करेंगे, जब चाहे fire कर देंगे, फिर आप लोग क्या करोगे, जब चाहे hire किया, जब चाहे fire किया, लोग कहते है ठीक है न नेटा बताओं, 47% work, medium skilled होता है, जिसमें जादा कुशलता नहीं चाहिए, ठीक है न, 31% work, 31% work, low skilled होता है, मतलब लगबग 80% तो वो काम हो गया, जो medium और low skilled आप काम कर रहे हो, जिसमें जादा कोई skill नहीं लग रहे, अब घर पे खाना deliver करने में से बाइक चलाने की skill होनी च कमा रहे हैं, मैं personally एक ऐसे person को जानता हूं जिनकी 4 lakh rupees monthly income है, वो work from home करते हैं, और वो software बनाते हैं, अलग-अलग companies के लिए apps बनाते हैं, घर से बाहर भी ने निकलते हैं, एक साथ पैसा मिल जाते हैं, and they charge really good handsome sum of money for the various technology they are providing, आप भी शायद ऐसे लोहों को जानते होंगे, तो य सदे की बात ही है, कि gig workers के बारे में standing committee on labor, textile and skilled development ने क्या खाया, यह आपके लिए mains के perspective से important है, कि gig workers में सवाल आएगा, कोई issue के उपर सवाल आता है, तो आप लिख सकते हो कि standing committee on labor, textile and skilled development ने भी अपनी report जारी करी है, इन्होंने का है ministry of labor and employment को, M.O.L.E. को, कि labor का क्या हाल हो रह और यह जरा देखो, तो सही हमारे देश में gig workers के लिए, part-time workers के लिए भी कुछ-कुछ provisions बनाए गए है, जैसे public provident fund, PPF का आप फायदा ले सकते हो, provident fund का मतलब यह है, कि मालो तुमने जिंदगी बर नौकरी करी, अभी तुम 20 साल के हो, 60 साल तक नौकरी करते हो, 60 साल के हो अब घर खरीदना है, रहने के लिए अपनी जमीन नहीं खरीदी, घर नहीं खरीदा, बीच में तुमारा transfer होता रहा, तो कहीं पे रहने की जगह नहीं देख पाए, पैसा चाहिए, तो जिंदगी बर हर महीने आपकी तनखा से कुछ पैसा जोड़ा गया था, लिया गया था आपने जोड़ी है, ऐसे ही पाँच साल आप कहीं क्या काम करते हो किसी कमपनी में, या किसी स्कूल में टीचर हो, पाँच साल आपने काम किया, पाँच साल के बाद आप eligible हो जाते हो, ग्राचॵीटी के लिए, और ग्राचॵीटी क्या होती है, लिख देता हूँ इसका नाम ग्राच्वीटी, ग्राच्वीटी is paid to you for your loyalty, अब 30 साल एक company में काम करोगे, more than 5 years होना चाहिए, फिर वो 6 हो, 7 हो, 8 हो, 10 हो, 20 हो, 30 हो, कुछ भी हो, 30 साल आपने काम किया, आपको एक अच्छा handsome पैसा मिलता है, और उस पैसे को आप रख सकते हैं, क्योंकि आपने व्यक्ति के आहिमानदारी से इतने साल काम किया, इसलिए to reward you, to give reward to you, आपको एक reward देने के लिए ऐसा किया जाता है, ठीक है, Standing Committee on Labor, Textile, Skill Development ने, Ministry of Labor and Employment को बोलाएं कि ज़रा ये welfare schemes देखो, implement हो रही है, Health Insurance मिल पा रहा है, Public Provident Fund का benefit मिल पा रहा है, Employee Provident Fund का benefit मिल पा रहा है, और अभी ना, सरकार के पास अलग-अलग, 40 से ज़ादा Labor Laws होते थे, Labor मतलब workers से जड़े हुए, उनको सरकार ने refine करके, चार Labor Code में बाट दिया है, चार Labor Code, एक है, Safety, Health of Workers and Occupational Safety, Occupational Safety, Health and Working Conditions है, यह हमारा First, दूसरा है, Payment of Wages से जड़ा हुआ, Code on Wages, तीसरा है, Industrial Relations से जड़ा हुआ, Code on Industrial Relations, और चौता है, Code on Social Security, Code on Social Security, यह हमारा चौता है, Code on Social Security, चार हैंगे, ठीकर, चार ऐसे हमारे पास Labour Code बनाए गए इंडिया में, तो इनके तहट, Code on Social Security के तहट, और Code on Industrial Relations के तहट, Gig Workers के लिए भी, Social Security के प्रोविशन्स डालने की बात करिया है, हलाकि अभी तक कानून पूरी तरह, इंप्लिमेंट नहीं हुए, बट Gig Workers, Unorganized Workers, Unorganized का मतलब, जो इसका उल्टा होता है, कि आप किसी कंपनी में काम करें, जो सरकार के Laws को Follow करती है, सरकार के Rules, Regulations Follow करती है, वो Organized Sector हो गया, Unorganized Sector में, गवर्मेंट के Rules, Regulations Follow नहीं किये जाते, Unorganized Sector में, आप टैक्स भी नहीं भरते हैं लोग, कैश में पैसा कमाते हैं, कोई दुकान चला रहे हैं, कोई रिक्षा चला रहे हैं, कोई रेडी लगा रहे हैं, तो वो Unorganized Sector का पार्ट है, जहां पर गवर्मेंट के Social Security Provisions अब तक नहीं पहुँच पाते थे, बट अब, आपको ये देखने मिलेगा, थांक्स टू, देखने मिलेगा, Unorganized Sector Workers भी, अब फाइदा ले पा रहे हैं, कुछ-कुछ प्रोविजन के तरह, Unorganized Workers Social Security Act नाम का एक कानून लेकर आए, तब ये जो गिग वर्कर्स हैं, ये Unorganized Sector का ही तो पार्ट है, कभी भी नौकरी से निकाल दिया रहे, हायर और फायर करना जहां पर असान होता है, वो हॉल मार्क, वो आइडिन्टिटी है, इस गिग एकॉनमी की, गिग एकॉनमी में कोई भी आ रहे हैं काम कर सकता है, फ्री मार्केट है, अगर आप में वो स्किल सेट है, तो आप कर सकते हो, तो टेंपररी प्रोविजिन्स के तहट काम दिया रहाता है, लगलग पोदिशन्स पर, इंडिपेंडेंट वर्कर्स के तोर पर शॉट टर्म के लिए, कोई सोशल सेक्यूरिटी का खास बेनेफिट नहीं दिया रहाता, हलाकि स्विगी जो मैटो, ओला, उबर जैसे ओनलाइन सॉफ्ट्वेर, कम्पनी जैसे अप्लिकेशन या डिडिटल प्लाटफर्म्स, यह जो इनको फूड अग्रिगेटर भी कहते हो, इन्होंने थोड़ा health insurance related provision निकाल है, कि मैं ओला मैं cap चला रहा हूँ, अगर accident हो गया, एक insurance लिया हुए उस worker के लिए, ताकि उसका इलाज करवा सके, उस worker के company, अपने परिवार को सारा खर्चा न उठाना पड़े, company कुछ पैसा दे कर खर्चा उठाए, और company insurance ले ले, insurance company उसे ले ले फाइदा, इसलिए gig workers को protect करने के लिए ऐसा किया रहा है, अब इंडिया में gig workers क्यों spread हो रहा है, ये question बन सकता है, what is the reason कि इंडिया में आज इतना gig workers क्यों spread हो रहे हैं, ऐसी payment aggregators, Ola, Uber, Swiggy, Zomato जैसे, start-ups के आने के विए से पूरा ecosystem बन गया है, जहां पर आपको delivery agents चाहिए, जो आपको कई सारे part-time work जो होता है, जिसमें regular आपको काम मिलता रहता है, ऐसे workers चाहिए जो regular काम करते रहें, internet की connectivity इतनी फैल पाई है, आज मारे देश के अंदर, mobile की connectivity, smartphone की connectivity, रूरल एरियास में भी penetrate कर गई है, लोग जो आके शहरों में बस गए हैं, आज internet इतना affordable है कि हर इंसान ख़ीद पाता है, हर इंसान उसका सेवा ले पाता है, और contractual workers की इसलिए demand बढ़ रही है, और अलग-अलग platforms का इस्तमाल करके contractual workers को benefit मिल रहा है, इसका सब के लिए कुछ ना कुछ फायदा है, जैसे अगर मैं gig economy का बोलू, सबसे पहला benefit employees के लिए, क्योंकि employer और employees दोनों को कोई ना कोई benefit है, अब मान लो मैं कहीं पर पहले से काम कर रहा हूं, मुझे part-time work चाहिए, मुझे thanks to gig economy, मैं अपने main काम के साथ चाहत, एक और काम करने का मौका मिल सकता है, कि class के बाद, मैं आपका कोई और part-time work कर रहा हूं, हो सकता है कहीं और पढ़ा रहा हूं, वैसे allowed नहीं है पर वैसे कहा हूं, हो सकता है कहीं और पढ़ा रहा हूं, मेरे को तो dual income, दो income कमाने का मौका मिला, तो आपके सबसे बड़ी फाइदा की बात है कि Employees को flexibility मिल जाती है, होता है कि मैं सिर्फ दून का दो घंटे काम करना चाहता हूँ, दो घंटे काम मिल जाएगा मेरे को, मैं चाहता हूँ कि मैं घर बेठे काम करना चाहता हूँ, मिल जाएगा मेरेको benefit मेरे चाहता हूँ मेरा वर्क लाइफ बैलन्स बना रहे है कि मैं अपने परिवार के साथ भी समय बिता सकूं और उसके साथ साथ मैं अपना काम भी कर सकूं मुझे वह सब बेनेफिट मिल जाएंगे यह बेनेफिट है इंपलॉईज के लिए इंपलॉयर के लिए क्या फायदा क्योंकि वह पार्ट टाइम काम कर रहे हैं वह आपके फुल टाइम इंपलॉई थोड़ी ना है तो सरकार के रूल्स रेगुलेशन से कंपलाई करने की कॉस्ट कम हो जाती है कि जैसे आप मेरे रेगुलर इंपलॉई हो आपकी सैलरी से कुछ प्रॉबिट फंड का सीधी सी बात है इस तरीके से पैसा दिया जा सकता है और वर्कर अलग-अलग टाइप के टैलेंट के अलग-अलग टाइप के आपको मिल जाते हैं अलग-अलग एरियास के मिल जाते हैं क्या ना एक जैसी सोच वाले वर्कर्स कंपनी को वाइबरेंट तरीके से ग्रो नहीं ह है ऐसे लोगों के साथ जो समय खराब करते हैं उनके साथ don't interfere don't mingle with them they are ticking time bombs तो अपना भी समय खराब करते हैं आपका भी करेंगे तो employers को अच्छे employees अच्छे workers का benefit मिल पाएगा third point जी consumers का क्या फायदा इसमें मेरा क्या फायदा what will be my benefit what how will I benefit from it well I will get personalized services जैसे आज एक urban company app है आपके घर पर आपके आपका AC फिर जे टीवी कुछ भी खराब होगा आपकी personalized जो भी problem है solve कर देगा समय बचाता है पैसे बचाता है यह आपके लिए benefit है इसके के साथ साथ अब मैं एक गाड़ी खरीद हूँ फिर मैं driver रखूँ फिर driver के 100 जंजट गाड़ी के 100 जंजट खराब हो जाए कुछ शिशू हो जाए मतलब कितनी सारी problems है मेरे साथ राइट फिर driver ने accident कर दिया मेरा तो अरे बाप रे बाप कितना ही नुकसान हुआ ओला उबर में जाके ट्रैविल करो इट इस गोइन टो सेव योर टाइम हलाकि अब तो वह भी महेंगी होई है बहुत जादा पर मैं एक एक्जामपल दे रहा हूं तो बड़े challenges क्या क्या है what are the challenges सबसे पहला और सबसे बड़ा challenge इसका यह है कि labor के पास job insecurity है और income stability नहीं है तो insecurity और instability is a major issue in security and instability इस आर two major issues जहां पर gig workers के पास को फुल टाइम वर्क नहीं है, they are not working as permanent employees, इससे financial instability बढ़ती है हमारे देश में, और workers जो है, वो future plan उनका कुछ हो नी पाता, बननी पाता, परिवार नी चला पाते, आज नौकरी पे रखा, कल नौकरी से निकाल दिया, ऐसी नौकरी का क्या फायदा, परिवार की income कम हो चाहेगी, fluctuating income रहेगी, एक बहुत अच्छी movie आई थी, कपिल चर्मा की, जुइगाटो के नाम से, very emotional, very good movie, जो की awareness raise करती है, इस issue के ओपर, एक और problem है, legal laws नहीं है, अभी तक, या हैं तो वो implement नहीं हुए, legal provisions weak है, code on social security आया है, उसमें भी कुछ कमिया है, पर वो लागू नी किया, pension, provident fund, paid leave, retirement benefit, इनकी properly बात हुई नहीं, अलग-अलग कानून में, तो वो organized sector के workers को मिलता है, unorganized sector और gig workers को नहीं मिल पा रहा हूँ, अज़ा, gig workers कोई एक जगे पे जमा नहीं है, यह अलग-अलग जगे पे बटे हुए है, इनकी bargaining power बड़ी कमजोर है, कि सब एक साथ strike कर दे ह जैसे स्वीगी के सारे employees एक साथ strike कर दे है, जोमैटो के सारे एक साथ strike कर दे है, जैसे auto union करते हैं, auto वाले strike कर देते हैं, तो अपने लिए और अच्छा पैसा मांग सकते हैं, पर वो है न सब अलग-अलग काम कर रहे है, there is no unity between them, इसलिए क्योंकि कोई Uber में काम कर रहे है, को बल ओला मैं काम कर रहे है, कोई कहीं काम कर रहे है, इस वज़े से इने problem का सामना करना पड़ता है, time पर payment नहीं मिलती है, ठीक है न, और payment मिलती है तो पैसे काट के मिलती है, training proper नहीं मिल पाती, अपने हिसाब से अपने मन से बस करते रहता है, इसलिए अगर किसी worker को properly train नही पूरा gig economy का environment इस problem को solve करना होगा, आगे चलते हुए हम अपने कानून के अंदर सुधार बदलाव लाना होगा, जहाँ पर contractual workers, part-time workers, platform workers, gig workers को legal recognition, legal protection देनी होगी कि इनके साथ hiring and firing का का काम नहीं कर सकते, इसके लिए बकायता सरकार ने e-shram portal बनाया है, e-shram portal, आपका data लिया allowance, कि नौकरी नहीं कर रहे हैं, नौकरी नहीं है, कोई बात नहीं, परिवार चलाने के लिए तुम्हें allowance कुछ पैसा दिया रहेगा, कुछ महंताना दिया रहेगा सरकार के द्वारा, ताकि जब तक तक तुम्हें प्रोटेक्टेड रखे हैं, तो इसको हम लागू कर सकते ह गैरंटी करते हैं कि वर्कर्स को गिक वर्कर्स को एक मिनिममम पैसा मिलेगा, अंड्यू फेवर ना लेने की कोशिश करें, अंड्यू फेवर ना लेने की कोशिश करें, मिनिममम वेजिस गैरंटीड हो, जैसे अब वर्कर्स के साथ बोल दिया, दस मिनिट में डिलिवरी कर करके आओ पंजा मिनिट में डिलिवरी करके आओ आब वो तो बहुत तेज गाड़ी चलाएंगे और एक्सिडेंट होने कितने चांसे बढ़ते हैं तो पैसे से भी जाएंगे और जान से भी जाएंगे इसलिए ऐसे गलत प्रोविजन नहीं बनाने चाहिए कोडल सोशल सिक्यूरटी 2020 रूल जल्दी से जल्दी स्टेट गवर्मेंट को लागू करने चाहिए सेंटर ने तो कानून बना दिया है पार्लेमेंट से पास हो गया प्रेसिडेंट के साइन हो गया अफिशल गजेट में चप गया है अब स्टेट्स रूल नहीं बना रहे हैं उन्हें implement करने के रूल जब तक नहीं बनाएंगे तब तक गिग वर्कर का वेलफेर नहीं हो पाएगा। उन्हें इंजोरेंस प्रॉविडिन फंड जैसा फायदा, minimum wages जैसा फायदा नहीं मिल पाएगा। जो organized sector में हैं, वहाँ तो आप minimum wages का खयाल रख रहे हो कि 15,000 रुपे महिने का मिले ही मिले, सरकारी नौकरियों में होता है, कि X amount of money minimum दिया ही जाएगा, और ऐसे ही आपको निकाल नहीं सकते हटा नहीं सकते without any reason, प्राइवेट सेक्टर में ऐसा नहीं होता, आट्रेशन बहुत तेजी से होता है, तो यह सब benefits हमें provide करने इंडिया के gig workers को, ताकि उन्हें हम protect कर सके, Skill India के जो program है, आपके national skill development mission के तहट, प्रधान मंतरी कौशल विकास योजना के तहट, दी इंद्याल उपाद्या, national rural and urban livelihood mission के तहट, इन schemes का फाइदा दे के workers को skilled बनाना है, ताकि वो better job opportunities प्राप्त कर सके, बलकि उन्हें finance provide कर हो, कि वो खुद job seeker नहीं job creator बने, भारत का भविश्य job creators का है, वो लोग जो दूसरों को नौकरी देंगे, अपने साथ, अपने आपको economic benefit देते देते, ऐसे लोग हमारे देश को परिवर्तन के रास्ते पर डाल सकते हैं, युग परिवर्तन के रास्ते पर डाल कर भारत को विश्व गुरू बना सकते हैं, तो आशा करता हूँ, यह आप mains में अगर question आता है, तो proper answer जो words मैंने बताए हैं, जो language में मैंने बात करी है, उसे लिखेंगे, and you will score really, really well, वसु कटारा, study IQ, telegram group, where to find me, here to find me, how to connect with me, my mobile number is there, WhatsApp drop करो, मैं call कर लूँगा,